हलो दोस्तो वेलकम बेक टू आर चैनल स्टड़ी आईक्यू जुडिस्टी दोस्तो आज के इस इंपोर्टेंट सेशन में हम पूरा CRPC कंप्लीट करने वाले हैं और ये CRPC की मेराथन क्लास होने वाली है इस मेराथन क्लास में मैं आपको MCQ form में जो है पूरा CRPC पढाऊँगा प्लस जो भी important concept है इनको भी जो है detail में हम discuss करेंगे लगबग 13 से 15 घंटे की ये क्लास रहने वाली है तो जहां पर हम पूरे CRPC के section 1 से start करेंगे फिर इसके historical background को समझते हुए definition clause को समझते हुए आगे 484 तक पूरी तरीके से हम judiciary के perspective से JLO के perspective से APO APP के perspective से CRPC की मेराथन को complete करने वाले हैं तो अगर आप सब लोगों ready है तो अपने CRPC के bear acts को निकाल लीजिए अपने साथ पानी की bottle और जो है 2-3 color के pen रख लीजिए जिससे कि जो भी important बात हैं एक MCQ के साथ मैं पूरा 360 angle उसका discuss करूँगा हर एक section से जितने भी MCQs बनते हैं वो सारी चीज़े discuss करूँगा और 360 angle से CRPC को पढ़के आज हम खतम कर देंगे जिसमें मैं आपको first section से लेकर 484 complete last section तक CRPC कराने वाला हूँ बस आपको करना क्या है आपको लगातार इस class को मेरे साथ जुड़े रहना है और आप इसको पूरी तरीके से देख सकते हैं और ये class जो है recorded form में होने वाली है और recorded form में इस class को हम पूरे CRPC को आज पूरी तरीके से complete करने वाले हैं तो अगर आप सब लोग त्यार हैं तो हम फिर class को start कर सकते हैं और अपने CRPC का जो bare act है वो आपके साथ होना ही होना चाहिए जब भी आप सारे के सारे mcqs मेरे साथ इस session में करने वाले हो प्लस इसके साथ में जो आपके important case laws है CRPC के हर एक topic से वो भी आपको इसमें मिलने वाले हैं और इस act को हम क्यों procedural law बोलते हैं और IPC के साथ में ये क्यों हमेशा red with किया जाता है इसको भी समझेंगे प्लस detailed discussion करेंगे CRPC में लिखी हुई सारी बातों का चलिए तो start करते हैं आज के इस important session को सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको ये सारे questions या फिर CRPC जो भी मैं आज पढ़ाऊँगा ये सारी चीज़े अगर मुझसे collect करनी हैं और आप अगर मुझसे ये सारी चीज़ें लेना चाते हैं तो इस class के end होने के बाद में अपूर शर्मा ओफीशल ये है मेरा telegram official channel यहाँ पर आप मुझसे connect कर सकते हैं और अपनी सारी ही बाते मेरे साथ यहाँ पर discuss कर सकते हैं दूसरी सबसे important बात यह है कि आज जितना भी CRPC हम पढ़ेंगे उसमें आपको best जो है कम से कम 800 CRPC के question मिलने वाले हैं जिससे आपके हर एक state के prelims का exam clear होगा हर एक state के APO में CRPC से इस से ज़्यादा question नहीं बनते हैं और हम 360 degree angle से इस class को करेंगे मतलब हर section से बनने वाले हर एक concept को detail में समझेंगे और सारी चीजों को यहाँ पर एक एक करके follow करते हुए हम आगे चलने वाले हैं इस सारा यह जो पूरा जो 13 या 14 घंटे की class का content है वो पूरा का पूरा आपको APOOR SHARMA officialist telegram group पर मिलेगा जब यह class end हो जाएगी तब दूसरी सबसे important बात इस से related कोई भी doubt है कोई भी query है तो आप मुझे directly APOOR SHARMA 252 यह है मेरा insta account यहाँ पर भी follow कर सकते हैं इन दोनों ही social media handles पर मुझसे हमेशा कोई भी student अपनी सारी चर्चाएं कर सकता है moving ahead चलिए तो यह अब एक important बात कि अगर आप judicial services की तियारी कर रहे हो तो study IQ judiciary का जो life foundation batch है इसकी classes start हो चुकी है 6 October साम 4 वजे से इस batch में आपको comprehensive तियारी कराई जाती है prelims की, mains की और interview की यह तीनों ही stages में आपकी जो बहुती important stage है हर एक judiciary के exams को qualify करने के लिए या फिर आप APO की तियारी कर रहे हैं, APP की तियारी कर रहे हैं, JLO की तियारी कर रहे हैं या फिर आप तियारी कर रहे हैं हर्याना ADA की तो आपको यहाँ पर prelims, mains और interview का यह पूरा batch जो है 12 महीने में 12 मन्थ में civil junior division बनाने का comprehensive plan है जहां पर आपको 1100 से ज्यादा घंटे की live hour classes मिलती है और 12 महीने में इस batch में आपको यह सारी चीजे cover कराई जाती है 6 तारीक से यह batch start हो चुका है और इसमें admission लेने की आखरी तारीक है हमारी 9 October 9 October तक इसमें आप admission ले सकते हो और यह जो 40,000 का comprehensive batch है आप इसको मात्र 24,999 में purchase कर सकते हैं उसके लिए आपको APU का code यूज करना होगा और मात्र 24,999 में live foundation batch में आप admission ले सकते हैं पहले इसके features की बात करें तो सबसे पहले prelims के perspective से आपकी daily basis पर दो classes होंगी और आपको prelims और means का content उसी में पढ़ाया जाएगा और daily classes होने के बाद आपको English और Hindi दोए भासी ये वैस है जिसको हम English batch बोलते हैं तो Hindi और English दोनों ही student जो है इसमें त्यारी कर सकते हैं आपको जो है one liner किरक्ष दिये जाएंगे जो के आपके prelims में revision करने में बहुत ज़्यादा helpful होते हैं आपको daily basis पर होने वाली classes के according देखने को मिलेगा कि इन classes में आपको सारी other चीज़े भी सिखाई जाती हैं जैसे आपको daily basis पर class के topics से related ही MCQs practice कराई जाते हैं और अगर आप इन MCQs को कर पा रहे हैं तो आपको ये पता लगता है कि आपकी तियारी कैसी चल रही है बात करें जो के सबसे tough stage मानी जाती है और judicial services में इसी stage का क्या होता है सबसे ज्यादा weightage होता है अगर जो लोग mains में अच्छा perform करते हैं उनका judge बनना तै होता है इसी बज़े से क्या आपको देखने को मिलता है 15 states के local laws में दिये जाते हैं 15 states की test series ही दी जाती है इसके अलावा आपको mains के perspective से जो answer writing है कि एक mains के answer को कैसे limited words में confined words में लिखा जाता है उसका पूरा draft आपको live classes में सिखाया जाता है mains की answer writing सिखाई जाती है प्लस weekly basis पर आपको जो भी subject चल रहे होते हैं मेजर लोह हो या फिर minor लोह हो उनकी means answer writing English और Hindi दोनों ही माध्यम में कराई जाती है mains के perspective से कुछ other चीज़े हैं जैसे आपका GKGS या current affairs वाला paper जो means में आपको extra edge दिलाता है दूसरे students है जिन्होंने law बहुत अच्छा प्र रखा है लेकिन उनकी GKGS current affairs week है तो आप जो है इसमें दो महीने में GKGS complete कराये जाएगा जुडीश्री के point of view से प्लस आपको weekly basis पर सापताहिक basis पर legal और general current affairs आपको provide किये जाते हैं उसके बाद आपको देखने को मिलता है इसमें आपको comprehensive judgment writing भी सिकाई जाती है जो के आपके means के civil और criminal के paper से बहुत ही जादा important है और अगर आप 36 गड़ जैसे state को target कर रहे हैं जहां पर दो ही paper होंगे और दोनों ही paper में आपको civil और criminal की means में judgment writing आएगी तो आपके लिए ये comprehensive batch है और अगर आप means के किसी भी state के paper को उठा के देखें तो एक जो है 40 नमबर के या 30 नमबर की means में आपको judgment writing पूछी जाती है criminal paper में अलग और civil paper में अलग वो भी त्यारी इस batch में आपको कराई जाती है इसके अलाबा इसमें आपको English और हिंदी की means की perspective से जो language paper है वो भी cover कराया जाता है इसमें एक महीने में आपको English और हिंदी में आने वाले सारी चीज़ा चाहे वो essay writing हो, pre-see writing हो या फिर आपका translation हो वो सारी चीज़ा आपको इस batch में comprehensive live classes में cover कराई जाती है इस सारे पूरे प्रोग्राम को 12 महीने से सुचारों रूप से चलाने के लिए और इन सारी practices को आप आपको एक जो है अच्छे tutor या फिर guidance program के according एक mentor provide किया जाएगा जो आपके इन सारी चीज़ों को क्या करने वाला है इन सारी चीज़ों को पूरी तरीके से जो है discuss करने वाला है और ये सारी चीज़े आपकी 12 महीने तक उसके guidance में होती रहेंगी तो आपको इसमें interview की तयारी भी कराई जाती है 2023-2024 या आगे आने वाले किसी भी बर्स में अगर आप जो है क्या करते हैं किसी भी state के means को qualify करते हैं तो आपको study IQ headquarters बुलाया जाएगा और यहाँ पर आके आपके mock interviews conduct कराए जाएंगे तो आप इस comprehensive batch को अब भी join कर सकते हैं मात्र 24,9999 में इसको join करने का क्या procedure रहने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले आपको इस पर क्या करना होगा इसके लिए आपको जो है कहाँ पर Google पर जाना है simply आप जो है जैसे ही Google पर जाएंगे वैसे ही आपको जो है सर्च करना है Google पर जाने के बाद आपको directly सर्च करना है Study IQ जुडिश्री जैसे ही आप इसमें Study IQ जुडिश्री को सर्च करते हैं Study IQ जुडिश्री को सर्च करते हैं अपने phone से, laptop से, tab से या फिर किसी भी अधर माध्यम से तो आपको ओरिजिनल वेबसाइट पर जाते ही दिखेगा Life Foundation Batch 7 का ये बैनर इसकी Classes स्टार्ट हो चुकी है 6th of October से और 9th October इसकी Closing Date रखी गई है जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये 40,000 का बैच आपको दिखाई देगा और इन 40,000 के बैच को आप मात्र 24,999 में कैसे बाय कर सकते हैं आपको यहाँ पर बाय नाओ के आप्शन पर जाना होगा और अब भी 24 मंत की वैलिडिटी के साथ ये 40,000 का कोर्स आपको दिखाई देगा लेकिन ओफर एविलेबल में जाना है और डिस्पले पर चल रहे एक कूपन कोड को यहाँ पर डालना होगा that is APU मेरे नाम के तीन अक्षर जैसे ही आप Study IQ के इस कोर्स पर एप्ली केवल करेंगे आपको देखने को मिलेगा कि ये कोर्स आपका 24 मंत की वैलिडिटी के साथ मात्र 24,999 में दिया जा रहा है सबसे पहले 1100 से जादा घंटे की लाइब क्लासे होंगी जहाँ पर आपको ये सारा कूर्स कवर कराये जाएगा 1-2-1 mentorship के according एक dedicated mentor मिलेगा प्लस आपको हर class के lecture notes teachers के तो मिलेंगे ही लेकिन उन lecture notes को कैसे limited time में और limited जो है limited words में means में लिखना है उसके अंदर हमें legal maxims भी लिखनी है कैसे हम उसमें क्या लिख सकते है legal maxims के साथ illustration based situation को कैसे solve करते है कैसे हम case laws को incorporate करते है ये सारी चीज़े आपको hand written notes में means के perspective से दी जाती है इसके बाद आपको 15 states की prelims की test series और local law recorded form में मिलेंगे और आपको interview guidance program भी देखने को मिलता है जब आप buy now के option पर जाओगे तो इतने सारे payments के option आपको यहाँ पर दिखाई देंगे जैसे ही आप इसमें से किसी भी माध्यम को choose करके payment करोगे आपका life foundation batch 7 में admission हो जाएगा अगर आप APU का मतलब मेरा code लगाकर life foundation batch में admission लेते हो तो आपको study IQ judiciary life foundation batch 7 तो मिलेगा ही प्लस इसके साथ में आपको जो judiciary 16 states का recorded course है that is called as महापैक यह study IQ judiciary का recorded course है जहाँ पर 16 states का content आपको जो है recorded form में provide किया गया है तो आप जो है APU के code से life foundation batch 7 में अगर enroll करोगे तो आपको judiciary महापैक भी 2 साल की validity के साथ free of cost मिलने वाला है तो यह है study IQ का comprehensive plan जो आप join कर सकते हैं और अब हम आते हैं directly अपनी classes पर और directly अपनी classes पर आने के बाद इन सारी चीजों को अब हम जो है करना start करते हैं इसके respect में कोई भी doubt आ रहा है कोई भी सवाल आ रहा है तो आप मुझसे directly connect कर सकते हैं अपूर्शर्मा official इस telegram channel पर और directly मुझसे यहाँ पर कोई भी बात की जा सकती है या फिर अपूर्शर्मा 252 यह है मेरा instagram account यहाँ पर भी आप मुझसे connect करके कोई भी जानकारी साजा कर सकते हैं इन दोनों social hidden media handles पर मैं हमेशा आप लोगों के लिए available रहता हूँ प्लस इस से related आज के session की PDF भी आपको यही पर मिलने वाली है तो बिना देरी किये अब अपने CRPC के इस मेरा थन को start करते हैं Welcome to study IQ मैं अपूर सर्मा आज जो है तेरा घंटे में पूरे CRPC को आपके साथ complete करने वाला हूँ लगातार देखते रहेगा और जुड़े रहेगा जिससे के motivation मेरा भी और आपका भी हाई रहे और इस जो है तेरा 14 घंटे की class के बाद CRPC का एक एक छोटे से छोटा बड़े से बड़ा concept आपको समझाने वाला है clear तो अब देखो पहला question है code of criminal procedure 1973 से तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि code of criminal procedure 1973 किस दिन enforce में लाया गया ठीक लेकिन आपको पता होना चाहिए कि यह code जो है हमारा बनके कब ready हुआ था बनके 1973 में इसका draft prepare हो गया था और यह जो है हमारा 1 April 1974 को जो है force में लाया गया अब यहाँ पर 1 April 1974 डेट क्यों रखी गई इसका क्या region था और इस criminal procedure code ने हमारे किस पुराने criminal procedure code को old criminal procedure code को repeal किया यह question आपका बहुत ज़्यादा महतपूर हो जाता है जेलो के perspective से जब आप इस question को पढ़ते हो तो यह क्या है हमारे आजाद भारत का एक act है जो के Parliament of India द्वारा बनाया गया है और 1973 में क्या किया गया इसका draft बनाकर तयार कर दिया गया लेकिन जो इसकी committee थी उसने लगबग लगबग कितने 42 sessions किये जब हमारा code of criminal procedure बनके ready हो पाया और 1973 में राष्टपती की इसको जो है क्या मिलती है सहमती मिलती है और यह जो है हमारा code of criminal procedure 1973 का act बना दिया जाता है ठीक और लेकिन हमारा old CRPC जो कौन सा था old CRPC 1898 का जो CRPC था जो अंग्रेजों को इद्वारा बनाया गया था भारत में लागू किया गया था इसको जो है इसने repeal किया और भारत को जो है क्या दिया नया एक जो है हमारा criminal procedure दिया गया जिससे के आगे आने वाले भविश्य में जितने भी criminal matters है उनको क्या किया जाएगा उ उस दिन से पहले के सारे matter जो है old CRPC से govern होंगे और जितने भी matter एक जनवरी फस्ट एपरेल 1974 से जो है क्या इंडिया में हुए crime हुए उनको जो है इससे deal किया जाएगा तो यह पांच question आपके बहुत ज्यादा important हो जाते हैं इससे कि यह force में कब आया सबसे पहले एक अपरेल अब अगर आप present time की बात करोगे तो आपका लोग सबा में एक जो है नया CRPC का draft paste किया गया है जिसमें हमारा total 536 sections हमें देखने को मिलते हैं लेकिन जब हम बात करते हैं हमारे CRPC 1973 की तो इसमें हमें total number of sections कितने देखने को मिलते हैं 484 यह बहुत ज्यादा important question हो जाता है आपका prelims point of view से पूछा जाएगा JLO में कि total number of sections कितने हैं तो 484 याद करने की trick क्या है कि आगे भी 4 है और पीछे भी 4 है मतलब 4-4 का combination है total number of sections CRPC ठीक 1973 का ये act है तो अगर हम इसके total chapters की बात करें तो याद रखेगा chapters भी पूछे जाते हैं CRPC में कितना है 1973 का ये act है और अगर इसके total chapters की बात करें तो जो पीछे की आखरी दो दिजिट है इसको कर दीजे उल्टा क्या करना है इसको उल्टा करना है तो निकलाएगा क्या हमारा total number of chapter 37 ठीक 73 का उल्टा हमारा sentence होता है और इतने ही total क्या रखे गए हैं हमारे CRPC में जो है क्या रखे आपकी CRPC 1973 में बताई गई हैं very nice very nice सारे लोग पढ़के रखा है दो दिन की छुट्टी क्या मिली पूरा CRPC पढ़ डाला क्या very good अगर schedules की बात करें तो total number of schedules है हमारे दो ठीक पहले में क्या बताया गया है कौन-कौन से हमारे जो है classification of offenses बताया गया है दूसरे में हमको format बताये गए है कि warrant भेजा जाना है तो क्या format पे भेजा जाएगा summons भेजा जाने है तो कैसे भेजे जाएंगे किसी की property attach करनी है तो कैसे होगी तो इन सारी चीजों के format schedule second में है और schedule one मे classification of offenses बताये गए है कि कौन सा offense किस magistrate के द्वारा try होगा वो non available है या नहीं cognizable है या नहीं ये सारी चीज़ें आपको कहा मिलती है हमारे schedule one में देखने को मिलती है total दो schedule है तो ये 5-6 question आपके CRPC के JLO के लिए बहुत जादा important है जो मैंने अभी आपके साथ discuss किये है clear हुई इतनी बाद सारे लोगों को समझ में आया जो जो मैंने अभी समझाया है पहला question था और इसको याद रखने वाली बाद है कि old CRPC 1898 को इसने repeal किया था इतनी चीज समझ में आ गई है six classification दे रखे हैं अगर आप आज ही जो है क्या करना है आपको एक चीज करनी है कि जैसे ही ये class खतम होगी उसके बाद schedule 1 को देखना है कि कौन-कौन से column में क्या-क्या चीज़े बताई गई है वो 6 column आपको पता होने चाहिए समझ आ गई है तो आफट से session को share कर दो और like कर दो अब चलते हैं next question पर इतिक इससे जो 5-6 question में बनते थे वो मैंने आपको बता दिये question एक है जो paid class में जो टेलीग्राम पर जाकर सिर्फ PPT से पढ़ेंगे उनके ये 5 question का नुकसान होने वाला है जो कि JLO में आने वाले है clear कुछ लोग बहुत और सिर्फ आपको क्या देखने को मिलेगा एक simple question देखने को मिलेगा और इस simple question को ही आप क्या कर पाओगे solve कर पाओगे moving ahead ये इसकी detail है आप पढ़ लीजेगा ठीक लेकिन याद रखना कि एक अप्रेल 1974 से इसको लागू किया गया था clear moving ahead next question पर the subject of criminal procedure falls in which one of the following list of the Indian constitution A और B संगसूची राजसूती संबर्थ सूती या फिर A और B दोनों बताइए फटाफट से बात किसकी हो रही है बात हो रही है code of criminal procedure 1973 की तो जब code of criminal procedure 1973 की बच्चा बात करते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि हम जब CRPC 1973 को देखेंगे तो इसके अनुसार हमारे state government के पास भ government ने तो इसको क्या किया है union government ने तो इसको enact किया है और वो भी इसमें changes कर सकते हैं तो यह कौन से matter में fall करेगा पहले तो union of list का सारा question आपको clear होगा ना seven schedule में तीन list दी गई है 246 में तीनों list का जिक्र किया गया है और यह तीनों list किस संबंदित हैं यह तीनों list संबंदित है कि कौन सी सरकार राज्य सरकार किस विषय पर law बना सकती है केंद सरकार किस विषय पर law बना सकती है और कुछ ऐसे matter है जहाँ पर राज्य और केंद दोनों ही सरकार है कानून बना सकती है तो उसी कानून की यहाँ पर बात की गई है CRPC हमारा किस में आता है समवर्ति सूची म पतलब concurrent list में fall करता है जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि state और central दोनों ही law बना सकते हैं याद रखिएगा most important question है बच्चा JLO के लिए और दूसरी सबसे important बात ये भी याद रखनी है कि आपको कैसे पता लगेगा कि state amendment करते हैं तो जो CRPC का bear act है आपका उसके नीचे आप ज अगर यूपी की बात करें तो anticipatory bail के concept को यूपी में जो है अभी तक लागू नहीं किया जाता है जहां पर किसी भी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वो जो है क्या कर सकते हैं उसकी गिरफतारी हो सकती है किसी भी मामले में तो वो पहले ही जाकर जो है court से bail grant करा लेता है तो के नीचे देखने को मिलता है clear तो टेलिग्राम गुरूप का link कहां है पीटर पारिक बच्चा टेलिग्राम पर जाओ और सर्च करो ए पी यू आर वी ए अपूर एस एच ए आर एमे शर्मा ओफिशल ठीक इतना सर्च करना है मेरे टेलिग्राम गुरूप आपको मिल जाएग join कर ले ना वहीं पर सारी classes की PDF मिलती है ठीक तो हम कहां थे हम थे कि हमारा जो है किस list में fall करता है तो यह जो है हमारा concurrent list में fall करता है संबर्ति सूची में fall करता है ठीक अब यह तीनों list की जो है मैंने आपको constitution की classes में detailed explanation दे रखी है कि किस list का क्या काम है और क्यूं हमने इसको जो है संबेदान में डाला है तो इसके लिए आपको क्या करना है मेरे constitution के lecture जाके देखने होंगे अब सारे बच्चे live हैं तो एक बात बता दूं कि दो दिन CRPC की class तवियत सही नहीं होने के कारण नहीं हुई है उसका खामयाजा उसकी जिम्मेदारी मेरी है नहीं हो पाई त तो संडे को 10 बजे से लेके 12 बजे तक live class होगी आपकी जिसमें में आपको CRPC के जो classes चूट गई है उनी को कराऊंगा दूसरी सबसे important बात और संडे को भी हम चुटी नहीं रखेंगे इस वार इस वार 6 बजे से 7 बजे तक संडे की भी class में लुगा जिससे के 2 जो classes चूटी है आपका उसमें नुकसान नहीं हो clear तो आप जो है पूरी तरीके से क्या कर सकते हैं पूरी तरीके से संडे के लिए भी ready रहिए क्योंकि CRPC अगले 10 जो है क्या अगले Wednesday तक हमको complete करना है ठीक moving ahead ये question clear हो गया है next question पर चलते है concurrent list के बारे में ये सारी चीज़े हैं आप जो है adverse right तीसरा a wrongdoer must be punished option D both A and B अभब ठीक तो यहाँ पर पहला क्या कह रहा है कि जो कोई जो कोई भी गलत करता है उस पर मुकदमा चलाना राज्जी का करतब है प्रतिकूल परीक्षन गलत करने वालों को सजा मिलनी चाहिए option D उपरुक्त A और B दोनों पूछ रहा है आपसे कि जो इंडिया का criminal justice system है इसका basic principle क्या है और यह किस पर आधारित है यह चीज आप से यहाँ पर पूछी जा रही है फटाफट से बताईए किस चीज पर Indian criminal system based है state की duty है कि जो भी crime करेगा वो जो है उसको क्या करेगी उसको जो है पूरी तरीके से punish करेगी जिससे के आगे आने वाले समय में same crime जो है कोई दूसरा आदमी ना करे clear तो यह state की responsibility है और जिस भी व्यक्ति के साथ जो भी पीड़ता है victim है उसके साथ जो है इनसाफ हो इसी बज procedure जो के हमें criminal procedure code 1973 में दिया गया है उस trial को follow करके ही किसी भी इनसान को क्या किया जाएगा पूरा का पूरा प्रक्रिया करने के बाद ही डंडित घोसट किया जाएगा और court जो है किसी को punish करेंगे तो court की responsibility होगी कि वो क्या करेंगे इस पूरी प्रक्रिया को जो है follow करेंगे द वो accused को मिलने वाले हैं सबसे पहले FIR होगी FIR होने के बाद में क्या होगा FIR होने के बाद में parties को बलाया जाएगा और पुलिस जो है investigation करने के बाद report judicial magistrate को submit करेंगी judicial magistrate साब क्या करेंगे judicial magistrate साब उस पर अपना judicial mind apply करेंगे और यह देखेंगे कि कोई case बनता भी है या नहीं पुलिस ने investigation में कोई गलती तो नहीं कर दी है उसके बाद जैसे ही judicial magistrate अपना mind को apply करेंगे वैसे ही वो time period investigation से inquiry का हो जाएगा और जैसे ही judicial magistrate साब को लगता है कि कोई भी जो है क्या पूरी तरीके से crime commit हुआ है और किसी भी बंदी ने किया है तो उसका जो है क्या करेंगे वो उस पर charge framing करने के बाद trial को सुरू कर देंगे trial में दोनों ही पार्टियों को equal opportunity मिलेगी एक कहेगा किस ने crime किया है एक जो है अपने आपको defend करेगा जिसके उपर allegation लगे है उसके बाद just साब क्या करेंगे उसके बाद just साब अपना निरने देंगे दोनों ही पार्टियो moving ahead अब मैं आपको बता देता हूँ तीन stages होती है हमारे code of criminal procedure में जहां पर पूरा mechanism कैसे हमारा CRPC का काम करता है इसको समझ लो तो यह समझ लेना कि CRPC का पूरा procedure हम लोग जो है समझ चुके है ठीक सबसे पहले सबसे पहले होता गया है सबसे पहले आपको जो है यह देखना होता है कि crime commit हुआ एक सबसे पहले जैसे suppose करिए यह पूरी criminal trial की stage है सबसे पहले कोई भी यहाँ पर offense commit होता है offense commit जिसके against होता है वो victim विक्ति जो है क्या करेगा यहाँ पर police station जाएगा police station में जाकर पूरी तरीके से क्या करने वाला है वो police station में जाकर यहाँ पर अपनी F.I.R. को register कराने वाला है जैसे ही उसने F.I.R. register कराई तो वो जो है कौन सा case है billable है, cognizable है, non-cognizable है यह चीज देखी जाएगी और F.I.R. register कराने के बाद police जो है क्या करेगी? police अपनी investigation start कर देगी investigation start कर देगी investigation जैसे ही start होगा investigation के दौरान जितनी भी चीज़ें पाई जाएगी उसकी पूरी एक report बनाई जाएगी और उस report को जो है किसके पास police की duty है के investigation करने के बाद judicial magistrate साब जो भी उस area के magistrate साब होंगे उनके पास क्या कर दी जाएगी? वो report submit कर दी जाएगी clear? तो जहां से F.I.R. हुई और जब तक police ने अपनी investigation करी जितने भी facts ढूड़े जितनी भी चीजे बरामत की उसका एक पूरा data police report के थुरू जो है magistrate साब के पास पहुँच जाएगा और magistrate साब क्या करेंगे? इस जो भी जो भी police report submit हुई है उस पर जो है inquiry करेंगे क्या करेंगे? inquiry करेंगे कि police ने बिल्कुल सही investigation करी है या नहीं कोई भी loophole तो नहीं छोड़ दिया है या फिर इसमें और भी सुदार की गुंजायस है या फिर कुछ ऐसी चीजें जो कि police को recover करनी चाहिए थी या फिर जो भी police report आई है वो सही है या नहीं तो जैसे ही judiciary magistrate sahaf क्या करना लग जाएंगे inquiry मतलब अपना दिमाग अपना जैसे ही अपना दिमाग लगाएंगे उस police report पर judicial mind को apply करेंगे judicial magistrate साब वो सारा period कब क्या कहलाएगा वो सारा period हमारा inquiry का period कहलाएगा और इसके बाद जब judicial magistrate साब क्या हो जाएंगे सहमत हो जाएंगे कि पिलिस रिपोर्ट सही है ओफेंस हुआ है किसी व्यक्ति ने किया है किसके अगेंस्ट में किया है उसके बाद वो जो है क्या करेंगे framing of charges करेंगे या फिर charge framing करेंगे जैसे ही जो है charge frame कर दिये जाएंगे जैसे ही charge frame कर दिये जाएंगे और दोनों ही parties को court में बुला कर अपनी अपनी बात को रखने का मौका मिलेगा तो इस period को बोला जाएगा क्या trial period ठीक तो charge framing होने के बाद issue जो है क्या process किया जाएगा और charge framing होने के बाद trial start हो जाएगा तो यह 3 major steps होते हैं किसके हमारे किसी भी crime को होने के और investigation inquiry और trial इस तरीके से इस sequence में काम करते हैं अब trial में दोनों ही party को बलाये जाएगा जो victim होगा वो यह allegation लगाएगा कि किस accused ने उसके खिलाफ जो है क्या किया है accused ने उसके खिलाफ crime commit किया है फिर victim allegation लगाएगा तो accused अपने आपको क्या करेगा defend करेगा ठीक है defend करने के बाद में जो है क्या दोनों ही अपने अपने witnesses लाएंगे अपने सारे सबूत देंगे और सारी चीजें करने के बाद में finally जब trial complete हो जाएगा उसके बाद judicial magistrate जो भी उस matter को सुन रहे होंगे वो क्या करेंगे आपका judgment देंगे clear फिर जो है क्या कोट का फैसला आएगा कि कौन सा वियक्ति जो है हमारा क्या कर रहा है विक्टिम सही बोल रहा है या accused सही बोल रहा है अगर victim सही बोल रहा है तो accused को punishment होगी और अगर accused जो है क्या निर्दोस है उसके ओपर गलत charges लगाए गए है तो उसको बाइज़द बड़ी कर दिया जाएगा अगर accused convict होता है तो judgment के बाद भी एक process होता है जहां पर जहां पर accused person को उसी के आगे continue कीजिएगा ऐसे करके समझ के accused person को जो भी punishment दी गई है उस punishment पर क्या करना होता है bargaining करनी होती है bargaining का concept के accused कहता है ठीक है मुझसे गलती हो गई और गलती हो जाने के कारण मैं अपने गलती को मतलब accept करता हूँ लेकिन मुझे इसकी थोड़ी सी कम सजा दी जाए तो मतलब punishment को कम कराने के भी जो है क्या hearing judgment आने के बाद होती है या फिर अगर accused बाइज़द बरी हो गया है तो उसके लिए ये वाला process follow नहीं किया जाता तो criminal trial को अगर आप starting से देखोगे और last तक तो हमारा CRPC offense होने से लेकर punishment देने तक का क्या पूरा procedure बताता है अब यह depend करता है कि judicial magistrate first class के यहां पर matter जो है सुना जाएगा या second class के यह सुना जाएगा या CGM साब सुनेंगे या court of session सुनेंगे और इसी के आपके trial जो है आपको 235 से कहां से 225 से start होकर 260 तक यह सारी जो है आपका trial सुन रहा है तो 125 से लेकर 237 तक बताया गया है फिर 238 से के आपका court of session के बाद judicial magistrate first class session court यह सारे trials आपको इन sections में बताये गए हैं जब इन sections में आएंगे तब आपको यह सारी चीज़े समझ आएंगी पहली class में पूरे CRPC को इस diagram से समझ लेना और आप जब मैं 12 की जा रही है जब मैं inquiry बोलूँगा तो police officer ने अपनी report submit कर दी है और judicial magistrate साब क्या कर रहे हैं अपना mind judicial mind apply करके चीजों का तथ्यों का पता लगा रहे हैं तो वो inquiry के अंदर आएगा और जब मैं trial बोलूँगा तो trial मतलब judicial magistrate साब ने accept किया है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड है और इसका आप जो है हमें जो है trial करना है मतलब issues frame कर दिये गए है issues CPC में charges frame कर दिये गए है CRPC में और trial को run करना शुरू कर दिया गया है तो ये तीनों ही stages जो है आपकी बहुत ज़्यादा important है अगर ये नहीं तो CRPC समझ में नहीं आने वाली investigation का मतलब police कर रही है inquiry का मतलब magistrate साब कर रहे है trial का मतलब दोनों पार्टियों की जो भी dispute है और जो भी क्या एक दूसरे के ऊपर allegation है वो just साब के सामने court में जो है वकीलों के द्वारा क्या किया जा रहा है present किया जा रहा है clear इतनी चीज clear नहीं कुछ जवाब नहीं है बदाए फटा फटते तो यह पूरा CRPC का बच्चा procedure होता है जो हम यहाँ पर आपका इसी तरीके से code of criminal procedure काम करते हैं ठीक हो गई clear हाँ तो अब investigation की बात होगी तो police के द्वारा हो रही होगी inquiry की बात होगी magistrate साब कर रहे होंगे खुद से कर सकते हैं अपने junior को बोलके करवा सकते हैं और trial की बात होगी तो charges frame हो चुके हैं और दोनों party अपना-पना contention रख रही है CRPC को पढ़ने के लिए मैं जब भी आपकी classes लेता हूँ तो सबसे पहले इसी चीज़ से start करता हूँ और यहीं से CRPC का क्या होता है किसी भी बच्चे को समझाने का procedure start किया जाता है clear moving ahead आगे चलते हैं इतनी चीज़ clear हो गई है फटावट session को like करते जाये करो अगर मजा आनता रहे ठीक चलो अभी उससे related question भी है investigation कहां पर है trial कहां पर है offense कहां पर है धीरे धीरे चलेंगे अभी तो start किया है एक question आया था आपके सामने कि क्या basic criminal justice system का क्या है क्या जो है पूरी तरीके से purpose है वो purpose मैंने इससे आपको समझा दिया है D is the correct answer of this question very good next question पर आईए बच्चा सीधे से the provision of the code of criminal procedure 1973 other than those relating to the chapter 8 chapter 10 chapter 11 there of shall not apply which one of the following states option a state of tripura option b state of asam option c state of megalia option d state of nagaland के section में लिखी हुई है most important है ये आपका ठीक अपरादिक प्रक्रिया साहिता 1973 के अध्याए 8, 10 और 11 से संबंदित प्रावदानों के अलाबा निमलिखित में से किसमें लागू नहीं होंगे त्रिप्र राज, आसाम, मेगाले या फिर नागा लेंड बताएं फटाफट से कहां लिखा हुआ है देखो ये हमारा section number 1 का question है क्या section 1 का question है और section 1 का अगर sub clause 1 देखोगे और sub clause 2 देखोगे तो यहाँ पर आपको कुछ specific बाते बताई गई है ठीक chapter 8, 10 और 11 specifically नागा लेंड पर applicable नहीं होगा यह यहाँ पर बताए गया है और अब section 1 जो है बहुत ज़्यादा important है तो इसको पढ़ने की हमें बहुत ज़्यादा जरूत है तो फटाफट से आजाईए section 1 को read करते है टाइटल क्या है short title extend and commission मतलब संचिप्ट सीस्तक विस्ताक और प्रारम इसका मतलब क्या है clause 1 कह रहा है this act may be called as the code of criminal procedure 1973 मतलब इस code को नाम कहां से दिया गया है section 1 clause 1 में कि इसको जो है क्या बोला जाएगा code of criminal procedure 1973 बोला जाएगा it extend whole of India provided that the provision of this code other than those relating to chapter 8 chapter 10 chapter 11 thereof shall not apply to the state of nagaland मतलब दूसरे clause ने क्या बताया कि यह जो है पूरे भारत पर applicable होगा लेकिन इसका chapter number 8, 10 और 11 state of nagaland पर और कहां पर to the tribal area but the concern state government may by notification apply such provisions or any of them whole of the part state of nagaland and such tribal area as the case may be with the supplement incidental or the consequential modification as may be applied in the notification अब देखो यहां पर समझने वाली बात क्या है पहले इसको समझते हैं यह कि यह हमसे कहना क्या चारा है यहां पर कहना चारा है हमसे simple सी बात कि अगर हम जो है बात करते हैं किसकी हम CRPC की बात करते हैं तो जो Code of Criminal Procedure है वो हमारा पूरे इंडिया पर applicable होता है इंडिया पर applicable होने के कारण जो है ये अब पहले जम्बू कस्मीर पर नहीं होता था लेकिन जम्बू कस्मीर Reorganization Bill लेकर आया गया है इसका 2019 वाला amendment उठा के देखोगे तो CRPC पूरे इंडिया पर applicable है लेकिन clause 2 में एक बात लिख दी गई है कि जो इसका chapter number 10, 11 और 8 है वो जो है हमारे किस पर state of nagaland पर और उन सारे schedule tribes पर नहीं लगेगा जब तक कि state government कोई भी specific notification लाकर जो है पूरी तरीके से इसको apply नहीं कर देती इसका मतलब कि जो ये तीन chapter है वो nagaland और travel areas पर नहीं लगते अगर जो है क्या अगर government चाती है वहाँ की state government चाती है कि इसको जो है क्या किया जाए इसको इस राज्ज में भी इन तीनों chapter को लगाया जाए तो वो specifical notification लाएगी official gadget में और इसको कर देगी क्या वहाँ पर लागू कर देगी इसी वज़े से और यहीं से ये प्रमाण मिलता है पहले section से कि state government भी इसको alter कर सकती है और union government भी इसको alter कर सकती है इसी वज़े से इसको concurrent list में रखा कया है clear हुई इतनी बात तो ये question बहुत जादा आपका important हो जाता है कि नागा लेंड पर और कहां पर नहीं लगेगा और हमारे schedule tribes पर ये नहीं लगने वाला है clear हुई इतनी बात तो option number D जो है क्या हो जाएगा option number D is the correct answer of this question इसके साथ में अगर ये भी लिख दिया जाता कि tribal areas पर ये applicable होता है या नहीं तो ये जो है tribal areas पर आपका applicable बिलकुल नहीं होता है जब तक इन दोनों ही चीजों पर नागा लेंड के राज़ पर और tribal areas पर वहां की state वहां की क्या वहां की state government official notification में declare नहीं कर देती that is clear moving ahead आगे चलते हैं next question पर one को पढ़ लिजेगा फोर्स में कब आया ये बात clause 3 में लिखी है itself came into operation or into force on 1st April 1974 ठीक moving ahead next question पर चलते हैं reasons of non applicability of some of the provision of criminal code to the state of नागालेंड have been stated by the supreme court in the case of state of नागालेंड versus रतन सिंग महाराज विक्रम किसोर of तिरपुरा versus provinces of आसाम जोर जिलाना versus state of मिजोरम नागालेंड versus चंग supreme court द्वारा नागालेंड राज में अपराथिक प्रक्रिया सहिता के कुछ प्रावधानों को लागू ना होने का कारण बताया गया है किन के किस case में चार options आपको देख रहे होंगे I hope clearly visible है कल से ऐसा करेंगे थोड़ा सा इसको इधर खिसका देंगे जिससे के हिंदी वालों को भी पूरी जो है सारी चीज़ें समझ में आएं ठीक अब देखो ये एक हमारा landmark judgment है क्या है landmark judgment है in respect of section 1 sub clause 2 जहां पर हमें state of नागालेंड पर ये law क्यों नहीं लगते हैं why it is not applicable to the state of नागालेंड and the tribunal areas ठीक इसका जो है क्या इसका पूरा detailed discussion सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने state of नागालेंड वर्सिस रतन सिंग के नागालेंड राजबनाम रतन सिंग के landmark judgment में किया है और अगर इस judgment को मैं आपको समझाना चाहूं तो यहाँ पर यह क्या ऐसा किया गया देखो schedule tribes जो होते हैं वो हमारे states के जो भी जंगल वंगल होते हैं वहाँ पर रहते हैं और यह माना जाता है Constitution के एंबिट से कि schedule tribes के culture को क्या किया जाएगा culture को disturb नहीं किया जाएगा क्योंकि वो जो है अपने culture में बहुत ज़्यादा superior और rich माने जाते हैं तो उनके culture का preservation करने के लिए जो है क्या constitution भी उनको जो है guarantee देता है और इसी चीज़ को देखते हुए राज्य सरकारें चाहें तो जो भी provision CRPC के नहीं applicable किये गए हैं और उनको applicable कराना चाती है तो जो है schedule tribe पर वो applicable कराई जा सकते है state of nagaland पर कराई जा सकते है यही जो है mainly on river supreme court ने इस case में जो है क्या किया था held किया था तो option number A is the correct answer of this question clear moving ahead next question पर आते हैं समझ गए ना तो state of nagaland versus रतन सिंग का जो landmark judgment है इसको याद रखना most important है CRPC का section 1 sub clause 2 से related exams में पूछा जाएगा इसके आगे ही लिख कर रख लो के judgment का name क्या है रतन सिंग वाला landmark judgment है clear चलो next question पर आजाओ the main characteristic of the code of criminal procedure 1973 then ये प्रक्रिया सहेता 1973 का प्रमुक विसेशता है option A the separation of judiciary from the executive separation of legislature from the executive separation of revenue work from the executive to provide the judicial power to the executive magistrate नियायपालिका को कार्षक और बालिका से अलग करना विधायपालिका को कार-बालिका से अलग करना सुराज कार्रे को कार्रे बालिका से अलग करना कार्रे का magistrateणों को नियायएक सक्तिप्रदान करना बताइये main characteristic क्या है हमारे code of criminal procedure 1973 का तो अगर आप main characteristic को देखोगे हमारे code of criminal procedure 1973 का तो इसमें आपको देखने को मिलता है कि separation of judiciary from the executive is the main framework of the code of criminal procedure code 1973 कि executive अपना काम करेगा executive का काम क्या है इंडिया को run करना इंडिया के लिए loss बनाना लेकिन judiciary का काम क्या है कि अगर कोई भी ऐसी चीज हो रही है जो के हमारे executive के end से गलती है तो उस चीज में सुधार लाना ही जो है main काम है और CRPC और Constitution के article 50 को देखोगे तो इन दोनों का एक ही motive है कि executive हमारे judiciary के काम में दखल अंदाजी नहीं करेगा और judiciary हमारे executive के काम में दखल अंदाजी नहीं करेगी बसरते जब तक executive अपनी excesses power को इस्तमाल करके कोई भी गलत काम नहीं करे तो इन दोनों को separate separate branch बना कर काम करने का मौका मिलता है इसी वज़े से हमें देखने को मिलता है कि जितनी भी गलतियां जो है किसके द्वारा executive के द्वारा या फिर all over India या किसी भी state government के द्वारा की जाती है वो सारी का सुधार जो है parties supreme court में लेकर जाते हैं clear चलो आते हैं next question पर option A is the correct answer of this question moving ahead the code of criminal procedure amendment act 2005 came into force ठीक अब यह important है जितने भी criminal amendment हुए है 1973 के बाद चाहें यह 2006 वाला हो 2005 वाला हो या फिर अगर मैं आपसे कहूं कि जो आपका 2000 का amendment था या 2013 का criminal procedure amendment है यह तीनों ही amendment किस purpose के लिए हुए और किस जो है date पर इनको enforce किया गया यह आपसे सबसे ज़्यादा पूछा जाता है ठीक तो दंद प्रक्रिया सहेता संसोदन अधियम 2005 को लागू किया गया 22 जून 2006 21 जून 2005 23 जून 2006 या फिर 23 जुलाई 2006 बताए फटाफट से अब हमारा चाहें आपका 2000 का amendment हो criminal procedure code का या फिर 2005 का जो amendment है वो हो CRPC का या फिर 2013 का criminal amendment हो वो भी यह तीनों ही amendment बाबा आप सब लोगों के लिए और इनको purpose क्या था इन amendment का ठीक प्लस ये कब से force में आई है clear तो ये तीनों चीज़ें क्या करनी है बिटा ये तीनों ही questions आपको पूरी तरीके से ready करके जाने है JLO के exam में directly पूछे जाते हैं previous year paper में देख लेना clear तो 2005 का जो criminal amendment act था वो जो है क्या वो आपको देखने को मिलता है 23rd June 2006 को जो है इसका option number C is the correct answer of this question clear हुई moving ahead next question पर आईए पढ़ लेते हैं act number 25 of 2020 2005 23rd June 2005 and act further to amend the code of criminal procedure 1973 ठीक तो ये जो है कब से force में आया 23 June 2006 से जो है क्या आया 2006 से ये force में आया है that is 2006 ठीक तो option number C is the correct answer of this question moving ahead आगे चलते हैं next question पर the code of criminal procedure divided into ठीक ये question मैंने आपको पहले questions के साथ पढ़ाया था code of criminal procedure is divided into 37 chapter 481 section 39 chapter 484 38 481 sections 37 chapter 484 जो है sections बताइए trick भी बता दी है अब तो गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी 1973 का ये हमारा act है और 1973 का last digit का उल्टा करोगे तो 37 chapter है और अगर हम sections की बात करते हैं तो 4 से start होता है 48 और खतम भी जाकर 4 पर होता है clear तो 484 जो है इसके sections है 37 chapter है that is very easy और most important question है अगर schedule भी add कर दिये जाएंगे तो schedule के ऊपर भी आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि total schedule कितने हैं दो total schedule है तो अगर ये आपका दूसरा question इसमें बन जाता है clear और schedule दो है तो यहाँ पर जो schedule 1 है उसमें classification of offenses की बात की गई है और दूसरे में हमको जो है forms provide किये गए है कि कैसे summons भेज़े जाएंगे कैसे warrant भेज़े जाएंगे ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दूसरे वाले में बताई गई है तो ये भी जो है क्या schedule 1 भी आपके लिए बहुत ज़्यादा important हो जाता है चारो question JLO के perspective से बहुत ज़्यादा important है clear moving ahead next question पर चलते है classification of offense has been given under the code of criminal procedure 1973 कहाँ पर दिया गया है ये question आपसे पूछ लिया जाता है section 320 schedule 1 schedule 2 482 of CRPC ठीक अपरादों का word लिकरन दंड प्रक्रिया सहेता के अंतरगत दिया गया है धारा 310 schedule 1 दुतिया अनसूची ठीक है second schedule या फिर धारा 482 very good गमलेश बिल्कुल सही जवाब दिया है आपने बताएं जल्दी से इसका सही आंसर क्या होगा बता चुका हूँ मैं classification of offense schedule 1 में दिया गया है और classification of offenses की जब बात करेंगे तो schedule 1 में आपको इस तरीके से total 6 column दिखाई देंगे serial number यहाँ पर दूसरा यह तीसरा, चौथा, पाँचवाँ और चटवाँ, सारी चीज की जानकारी दी गई है कौन सा offense है available है या नहीं, cognizable है या नहीं कौन सा magistrate try करेगा कितनी punishment होगी और बाकी other 6th column में detail आपको बताई गई है clear, तो यह 6 पूरा पूरा जो हमारा schedule 1 है इसको class के बाद खोल के देखिए गया क्या क्या सारी चीज है प्रोवाइड की गई है clear, very good, आगे चलते हैं next question पर non-bailable offenses imply an offense where, option A गैर जमानिती अपरादों का तातपर ऐसे अपरादों से है option A, the accused cannot be released on will, option B grant of will is discretionary with the court but the discretion has to be exercise on well-established principle of granting will, तीसरा the accused may be considered for granting a bail only after the trial of the case court begins, option D, only high court is empowered to grant bail, बताएं फटाफट हिंदी वावों को दिखाई दे रहा है very good चलिए, फटाफट से अब answer कर दीजे non-bailable offenses की बात करें, तो non-bailable offense हमें कौन से offenses होते हैं, जिसमें grant of bail is discretionary with the court but the discretion has to exercise on well-established principle for granting the bail, option number B जमानत देने का नियालायका विवेका दीन है, लेकिन जमानत देने के लिए विवेक का प्रयोग सुपस्टिस सद्दानतों के आधारित पर किया जाना चाहिए, trial court के मुकदमा शुरू होने के बाद ही तो option B जो है, इसका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक अब यार एक बच्चा बार-बार एक कोशन पूछ रहा है उसके बारे में दो मिनट बात कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे, ठीक, देखो, यहाँ पर एक चीज पूछ रहे हैं बच्चे मुझसे, काफी दिनों से यह आ रहा है, दो दिन से मैं नहीं क्लास ले पारा था तब यह ख़रा होने के कारण, तो अब मुझसे बारवार किसर आपकी क्या यह जो है, क्लासे सफीशेंट है, JLO के लिए नहीं, देखो यार, मैं अपना पूरा हाड़ वर कर रहा हूँ मैंने बारा घंटे कॉंस्टिटूशन पढ़ाया है मैं चाहता तो उसको चार-पांच क्लासे में भी है, उपर-उपर से आपको कवर करा देता लेकिन मैंने सारा डेटेल में आपको कवर कराया है, डेटेल में कवर कराने का यही मकसद था, कि जो आपका पहला JLO का पेपर होता है, Constitution of India का, उसको मैं आपको पूरा करा दूँ जिससे कि 50 में से at least आप लोग 40 माक्स उसमें स्कोर कर पाएं, कोई बच्चा बता दो JLO के स्लेवर्स में IPC है या नहीं, काफी देर से फणी अड़ा जी परेशान है, और अगर आपने बेटावी तक स्लेवर्स नहीं देखा JLO का, तो फिर आपने JLO की त्यारी स्टार्ट कैसे कर दी पेपर वन का स्लेवर्स पता होना चाहिए पेपर टू का पता होना चाहिए, पेपर थरी का पता होना चाहिए, पेपर फोर का पता होना चाहिए इस चीज़ से ये पता लगता है कि आप जो है, अपने पेपर को लेकर कितने सीरियस हैं और कितना सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं क्लियर कनिका उपल क्या है अब एक चीज समझ लो पहले फिर मैं आगे क्लास को कंटिन्यू करूँगा कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको बेर एक्ट ओरियंटेड होना चाहिए तो उसके लिए एक अनाउस्मेंट करना चाहरा हूँ क्योंकि देखो सबसे पहले एक चीज समझा दूँ JLO का पेपर जो है मेंस नहीं होगा अबजेक्टिव टाएप आएगा सारी चीजन जो है मैं आपको पूरी तरीके से समझा दी हैं Constitution of India में अगर आपको मेरे according एक बार अपने आपसे भी थोड़े efforts लगाने होंगे ठीक जिससे के आप अपने आपको और ज़्यादा polish कर सकें आपको bare act पढ़ना है बेर act पढ़ने के लिए आप जैसे ही Constitution of India कर लिया जिस भी दिन टाइम मिले पूरी तरीके से आप Constitution के bare act को उठाओ और 100-100 articles करके उसको read कर लो अगर वो भी नहीं हो पा रहा है तो एक काम करना अगर वो भी नहीं हो रहा है तो आपको करना क्या है पहले ये समझ लीजिए देखो अगर वो नहीं हो पा रहा है तो आपको पांच बजे से छे बजे तक जारखंड जुडीश्री का नोटिफिकेशन आया है उसके लिए श्रिमी में हम प्रिलिम्स को फोकस कर रही है प्रिलिम्स को फोकस करते हुए bare act के बेसिस पर आपकी तयारी करा रही है ठीक और उनका भी टारगेट है कि 30 सेप्टेमबर तक आपका पूरा जारखंड का स्लेवर्स कम्पलीट कराना ठीक है अब आपको करना क्या है अब आपको इस पूरे जो है किसमे इस पूरे सेशन के लिए अगर आप मेरे साथ तो constitution करी लिया है ठीक मेरे साथ तो CRPC करी रहे है तो अगर आप जो है सारे bare act को एक बार revise करना चाते हैं तो मेडम की class 5 से लेकर 6 वजे तक होती है बच्चा जहां पर मेडम bare act based त्यारी करा रही है और जारखंड और JLO के subject उठा के देखोगे तो majorly क्या मिलेंगे majorly आपको same दिखाई देंगे क्या दिखाई देंगे majorly आपको same दिखाई देंगे तो मेरी classes से आपको ज़्यादा से ज़्यादा benefit मिले इसके लिए मैं आपके लिए पूरी महलत करना हूँ और आपको constitution में आपका आपने analyze भी किया होगा ठीक लेकिन अगर आप अपने आपको और polish करना चाते हैं तो उसके लिए my classes is more than sufficient बट आपको bare act oriented होना ही पड़ेगा क्योंकि मैंने आपको article number नहीं याद कराए हैं chapters के name नहीं याद कराए हैं जो भी important case laws, maxims या फिर जो भी important area constitution के आपसे पूछे जाएंगे वो सारी चीजे करा दी हैं इसी बज़े से मैडम ने आपनी जारखंड की series चुरूगी है और उस जारखंड वाली class का फायदा उठा लो न October में paper है 28-29 तारिक डेट आईए ठीक है तब तक तो मैडम सारे subject करा देंगी JLO के लिए 6-6 subject पढ़ने है same judiciary का है वहाँ जारकंड जुडिश्री का है उसको उठाओ बेर act लेके मैडम के साथ बैठो मैडम क्या क्या चीजें समझा रही है कौन सा section important बता रही है वहाँ से भी पढ़ लो एक यहां से पढ़ लिया question यहां से करके concept यहां से समझ लिया वहाँ से भी पढ़ लिया अब बताओ आपको कौन रोक सकता है जेलो का जेलो बनने में या जेलो के पिपर को क्वालिफाई करने में हम मैनत कर रहा है ना आप लोगों के साथ थोड़ा सा मैनत आप भी कर लो पांच वजे वाली class कर लोगे तो कोई नुकसान तो हो नहीं जाएगा एक बार और चीजें कवर हो जाएगी और master हो जाओगे उसमें और फिर करना जेलो में लेकर आना रेजल्ट पचास बच्चे चाहिए कम से कम जेलो की इस free series से select होने वाले इतनी seat आईए पचास रेजल्ट चाहिए काम आपको भी करना है मेरे साथ मैं तो करी रहा हूँ मैडम भी करी रही है पढ़ो यार पढ़ाई तो रहें पढ़ना आपका काम है दो घंटे तो निकाली सकते हो ना पढ़ने के लिए हर चीज एवलेबल है डेडिकेशन हमारा होना चाहिए कि हम पेपर को लेकर कितने डेडिकेटेड है पांस से छे इवनिंग में क्लास होती है ठीक तो वहाँ पर जाकर आप मैडम की क्लास कर सकते हो इंडियन पीनल कोड मैडम अभी कवर करा रही है उसके बाद मैंने भी यह strategy प्लान की है कि उसके बाद मैं जैसे मेडम का उधर कोई subject चलेगा उसी से related हम लोग MCQ करेंगे लेकिन हमारा motive अभी CRPC को complete करना है next Wednesday clear चलो बिलकुल प्रियंका सारस्वजी खुद teachers के साथ साथ में आपको खुद के भी efforts चाहिए होते है मैं तो पढ़ा ही रहा हूं मैं तो मैंने दो दिन class नहीं ली that is my fault मेरी तवियत खराबती उसकी कोई चिंता नहीं करनी है Sunday को उसकी extra class होगी 10 से 12 extra class लोगा साम को 6 से 7 भी लोगा Sunday की इस बार चुट्टी नहीं है आप लोगों की करना Wednesday टक है जब target Wednesday का है तो we will finish on Thursday चलो let's focus on the class come to the next question Bay level offense means Bay level offense का क्या मतलब है यह आप से पूछा जा रहा है Bay level offense की definition आपने किस section में और कहां पर पड़ी है यह आपको पता होनी चाहिए अगर नहीं पता है तो दो दिन से चुट्टी थी आपने नहीं पड़ा तो अभी discuss करते हैं तो सबसे पहले आईए हिंदी की classes का बेटा पहले class को continue करो फिर मैं हिंदी की classes पर भी बात करूँगा clear Bay level offense means Bay level offense का क्या मतलब है जमानती अपराद का अर्थ है option A an offense which is shown as bay level in the first schedule of the CRPC an offense which is made bay level by any other law for the timing in force both A and B none of the above ऐसा अपराद जिसे CRPC के तहत पहली अनुसूची में जमानती अपराद में दिखाया गया है ऐसा अपराद जिसे उस समय लागू ऐसा अपराद जिसे उस समय लागू किसी अन्यकानून या द्वारा जमानती बना दिया गया है दोनों या फिर इन में से कोई नहीं तो हमारा जो CRPC का section number 2A है वो किसके बारे में बताता है देखे यहाँ पर 2A लिख लीजे वो bay level offense के बारे में बताता है इसका मतलब क्या है means and offense which is shown bay level in the first schedule that is the first interpretation खिक के मतलब जो भी हमारे CRPC के कहाँ पर CRPC के schedule number 1 में bay level बताए गए है वो सारे offenses जो है किसमें आएंगे bay level offenses में आएंगे और अब देखो यहाँ पर और word का इस्तमाल हुआ है मतलब इसके अलावा दूसरी बात यहाँ पर कह रहे है एक बात खतम कर दी इस तरीके से Bayer Act का interpretation करके पड़ते हैं कि पहली बात यहाँ पर हमारी समाप्त हो गई है अब दूसरी बात की दूसरी बात स्टार्ट हो रही है which is made available by any other law for the time being enforced ठीक अब देखो यहाँ पर बस दूसरी बात को यहाँ पर खतम कर दिया गया है कि ऐसे सारे यह तो पहली बात हो गई यहाँ पर और यहाँ से दूसरी बात स्टार्ट हो गई है जो यहाँ खतम हो रही है मतलब ऐसे सारे offenses जिनको किसी भी दूसरे act में मतलब जो कि हमारे criminal procedure से related है मतलब crime है इंडिया में और वो जो है क्या उनको दूसरे laws में हमारा bailable बनाया गया है clear तो उन सारे laws को हम क्या कहने वाले हैं उन सारे laws को हम जो है यहाँ पर पूरी तरीके से देखिए उनको भी हम bailable offenses की परिभासा में रखने वाले हैं clear और तीसरी and non bailable offense means any other offense मतलब या तो CRPC के schedule 1 में जो चीज़े बताई गई है वो bailable मानी जाएंगी या फिर कोई भी criminal act है उसके अंदर जिन चीज़ों को bailable बनाया गया है वो भी हमारे किस में आने वाले हैं लेकिन जितने भी other offenses हैं उनको हम non bailable कहेंगे इसका मतलब अगर POXO Act की बात करें तो POXO Act में जो है क्या अगर आपको कोई भी offense bailable बनाया गया है तो वो भी जो है हमारा bailable माना जाएगा CRPC के prospective से clear इस तरीके से जो है हम क्या करते हैं इसी तरीके से bear act को interpretate करके पढ़ते हैं और इस question का जो सही answer है वो है option number C, clear moving ahead next question पर आईए C is the correct answer complaint may related to, complaint जो है किस से related है ये चीज आप से पूछी गई है a non-cognizable offense, both A and B option C must be for the non-cognizable offense as the police has no power to investigate such offense requirements एक सिकायत किससे संब्ढदित हो सकी है एक संगीये अपराद एक गैर संगीये अपराद A & B दोनों या फिर गैर संगीये अपराद के लिए होना चाहिए, क्यों कि पुलिस के पास ऐसे अपरादों कि जाज करने की कोई सक्ती नहीं होती है किसकी बारे में पूछ रहा है complaint के शिकायत के बारे में आपसे पूछा जा रहा है जल्दी जल्दी आंसर करो फटाफट से बहुत सारे कोशन रह रहे हैं आज के सेशन के बताएं फटाफट बोथ A and B option number D complaint complaint कहां define है 2D में ठीक और 2D में define होने के साथ ये question आपका prelims के लिए important है direct पूछ लिया जागा CRPC के section 2D में क्या दिया गया है दूसरा आपको यहाँ पर एक और question पूछा जाता है इसके explanation से कि कब हम किसी भी police officer को complainant मान सकते हैं ये question repeatedly आपका exams में पूछा जाता है clear तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसमें complaint में कौन-कौन सी चीज़े आएंगी ऐसे सारे offenses जो के cognizable है और non-cognizable है वो दोनों ही हमारे complaint में आते हैं तो option number C जो है इसका सही answer है 2D को पढ़ते है 2D क्या कहता है section number 2D बात करता है complaint means any allegation made orally or in writing to a magistrate ठीक अब देखो यहाँ पर समझने वाली बात क्या है complaint की बात हो रही है तो यह किसको की जा रही है हमारे magistrate साब को की जा रही है magistrate साब कैसे की जा रही है या तो हम oral कर रहे हैं या फिर writing में कर रहे हैं मतलब अब यहाँ पर 3 प्रस्न बन गए complaint के ऊपर के complaint जो है या तो oral की जा सकती है या written की जा सकती है और किसको की जाएगी magistrate साब को की जाएगी with a view to take his action under this code that some person whether known or unknown has committed an offense but does not include a police report that is the most important question of the prelims for JLO के हमारी जो complaint होगी मतलब यहाँ समझेगा के हमारी जो complaint होगी complaint से हमारे कितने question बनते है तीन question बनते है clear तो तीनो question में पहले के define कहाँ पर है 2D में दूसरा कि यह oral हो सकती है और writing में हो सकती है तीसरा यह magistrate साब को की जाती है चौथा कि इसमें police report जो है क्या police report include नहीं होती police report को हम इसमें include नहीं करते यह question बहुत ज़्यादा important है चार question कर लिए इससे definition clause में basic हो सकता है कि time लगे और क्योंकि मैं definition clause पर सबसे ज़्यादा क्या करूँगा सबसे ज़्यादा focus करूँगा क्योंकि यहाँ से बहुत question बनते हैं और definition clause के हर definition clause से 4-4-5-5 question important बनते हैं तो हो सकता है कि 2 classes या 3 classes में हम जो है starting के provisions को discuss करें लेकिन यह प्रस्न पूछे जाएंगे क्योंकि complaint से ही आपके 4 important question बन गए अब आजाओ इसके explanation पर जो 5-1 question 2-D के उपर बनता है कि कब किसी police officer को complain and treat किया जाएगा ठीक तो इसका explanation पढ़ते हैं a report made by a police officer in a case which discloses after investigation the commission of a non-cognizable offense shall be deemed to be a complainant ठीक दूसरा and the police officer by whom such report it made shall be deemed to be a complainant ठीक तो ऐसे तो ऐसे सारे offenses जहाँ पर investigation के बाद मतलब investigation कौन करता है police officer करता है ठीक है police officer investigation करता है दूसरी बात कि investigation के बाद police officer को ऐसा पता लगता है कि ये जो है offense क्या है non-cognizable offense है ठीक तो वो जो है police officer को हम क्या treat करेंगे उसको जो है complainant की तरह treat किया जाएगा ये बहुत जादा important most most important question है total इस section से 5 question आपके बन गई 2D से ही हमने 5 question को discuss किया है clear हुई इतनी बात अब एक important बात समझने वाली है कि complaint जो है किस section में की जाती है कोई बता सकता है complaint complaint CRPC के किस section में की जाती है बच्चा बबा जल्दी से comment करके बताओ section number पूछ रहा हूँ definition clause का sub clause नहीं पूछ रहा देखो complaint का procedure बताने लग गए 200 से लेकर 203 तक ठीक इसका पूरा procedure दिया गया है अब यहाँ पर एक चीज़ समझो जब हम complaint की बात करते हैं तो section 190 का क्या होता है most important रोल आता है अब complaint की क्यों जाती है यह भी आप समझे यह देखो जब आप police officer के पास गए और police officer ने आपकी FIR को लेने से मना कर दिया तो उसके पाद आपके पास रास्ता होता है कि आप जो है police officer के जो है उपर वाले अधिकारी के पास मतलब superintendent of police के पास जाकर अपनी सिकायत को दर्ज करा सकते हैं अगर superintendent of police भी नहीं सुन रहे है SP साब की तरफ से कोई जवाब नहीं आता वैसे SP साब सुन लेते हैं और SP साब किसको order कर देंगे या तो उसी officer को जिसने आपकी FIR को लेने से मना कर दिया है या फिर किसी भी उसी rank के officer को तीन चीजे बता रखी है सबसे पहली होती है C दूसरी होती है P और तीसरी होती है अब CPI का मतलब क्या है या तो किसी भी इनसान ने judicial magistrate साब को क्या की है complaint की है judicial magistrate साब को complaint की है और उस complaint के आने के बाद judicial magistrate साब का ये फर्ज बन जाएगा कि वो जो है क्या करेंगे आपका पूरा का पूरा complaint को analyze करेंगे उसकी inquiry कराएंगे और inquiry कराने के बाद अगर उनको ऐसा लगता है कि पूरी जो है क्या पूरी substantive information है और आपके साथ कुछ भी गलत हुआ है तो वो उसको जो है क्या क्या करने वाले है ठीक पहली हो गई हमारी क्या C से मतलब हो गया complaint दूसरी होती है पुलिस रिपोर्ट ठीक पुलिस रिपोर्ट के थुरू या फिर किसी भी इनसान ने जो है आपको magistrates आपको ये प्रोवाइड की है अब यहाँ पर B जो section 190 sub clause 1 और जो sub clause 190 clause 1 sub clause B को अगर आप explanation 2D से पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि पुलिस रिपोर्ट के जो second वाला है तीसरा क्यों रखा गया और तीसरा गया होता है तीसरा आई से मतलब होता है कि magistrates आपको कोई भी information प्राब्ट हुई है कि कोई भी information से उन्हें पता लगा है किसी के भी थुरू कि कोई भी crime कमिट हुआ है तो इसमें वो खुद से भी स्यू मोटो कॉगनीजेंस ले सकते हैं तो आपका 190 clause 1 के ये A, B, C तीनों ही बहुत ज़्यादा important हो जाते हैं और यहाँ पर इसका जिक्र हमें देखने को मिलता है इसी वज़े से मैंने आपको ये link करके समझा दिया है clear यार CRPC मैं पढ़ाता हूँ मेरा favorite subject भी है तो CRPC का explanations आपका coaching का जो है बहुत अच्छा मिलने वाला है मतलब आपको CRPC के यतने बहतरीन बहतरीन illustration और explanation मिलने वाले है कि मज़ा आ जाएगा कि ऐसे भी CRPC को पढ़ा जाता है या नहीं clear तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि जो आपका option number C है वो बिलकुर इसका सही answer है clear moving ahead next question पर चलते हैं next question है हमारा complaint as provided under section 2D of CRPC can be in writing only oral either writing or oral और by gesture ठीक CRPC की धारा 2D के तहद की गई सिकायतें जो है क्या CRPC हो सकते हैं cable लिखेत रूप में cable मौके cable लिखे क्या मौके या फिर इसारों से यह आप से पूछा जा रहा है clear तो यह question अभी discuss किया है कि हम जो है complaint को या तो written form में दे सकते हैं या oral form में दे सकते हैं यह बात हमने कहां से starting के ही first जो है first पैरा से पड़ी और यहां से आपको bare act को कैसे read किया जाता है और कैसे हम जो है comma पर रुकते हैं फिर दूसरे sentence का क्या meaning निकालते हैं या दूसरे sentence से कैसे हम तीसरे को relate करके उसका full meaning बनाते हैं तो आपको bare act की भी reading की understanding पूरी इसमें पता चलने वाली है clear हुई इतनी बात तो option C जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है clear अब जो है आज के session में हम इतना ही पढ़ेंगे और इतना पढ़ने के बाद आपको कल के session में जो है क्या अपने सिर्फ और सिर्फ section 2 के बचे हुए provisions पर focus करना है moving ahead आज का पहला question आपके screens पर in a cognizable offense a police officer संगे अपराद में एक police अधिकारी option A cannot be arrested and accused without warrant option B can keep the accused in the police custody without a remand option C is not required to produce the accused before a magistrate option D may arrest and accused without warrant ठीक clearly दिख रहा होगा English और Hindi बालों को फटा-फट से आपको इसका सही जवाब बताना है cognizable offense के मैंने आपको कल जो है बहुत सारे question करा दिये थे लेकिन ये एक उसमें क्या police officer के पास power है कि वो directly जाकर किसी भी व्यक्ति को arrest कर सकता है या नहीं या फिर non-cognizable offenses में तो यहाँ पर आपको इसका option number D दिख रहा होगा सही answer may arrest and accused without warrant ठीक तो जितने भी cognizable cases होंगे उसमें जो है accused को arrest करने का अधिकार होता है वो जो है किसको होता है directly आज बोट ठीक है चलिए ठीक है सबको देखेगा क्योंकि थोड़ा सा इधर shift कर दिया clear तो आप accused को police officer कभी भी arrest कर सकता है ठीक किसी ROP को बिना warrant के भी गिरपतार कर सकती है police or police अधिकारी ये question आपका बहुत ज़्यादा important हो जाता है ठीक तो option number A D is the correct answer of this question पहला question हम लोगों ने कर लिया है अब इसके बारे में कुछ जानकारी ले ले लेते हैं संगे अपराद वे अपराद है जिसमें police अधिकारी पहली अनसूची के अनसुआर या उस समय लागू किसी भी अन्न कानून के तैद दोसी को बिना warrant के गिरफतार कर सकता है और अदालत की अनुमती के बिना जाच शुरू कर सकता है मतलब यहाँ पर आप इसको English में पढ़िएगा और ज्यादा समझ में आएगा तो यहाँ पर जब भी कोई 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 कोई की information किसको police officer को मिलेगी तो उसके पास अधिकार है कि वो जिसके उपर allegation लगे हुए है उसको without warrant arrest कर सकता है FIR को लिखने के बाद में और उसके की तैकी कात मतलब investigation स्टार्ट कर सकता है clear इसी वज़े से इसका जो है option number D is the correct answer of this question moving ahead next question पर आते हैं which one of the following section of the criminal procedure 1973 has defined the word offense ठीक यहाँ पर क्या पूछ रहा है अपरादिक प्रक्रिया सहिता 1973 की निमलिखित में से किस धारा में अपराद सब्द को परवासित किया गया है offense word को कहाँ पर define किया गया है section 2F, section 2N, section 2I, section 2P जल्दी से बताइए word offense को कहाँ पर जो है क्या कहाँ पर define किया गया है मैं बात कर रहा हूं किसकी हमारे code of criminal procedure 1973 की और इसमें section 2 के किस definition के clause में इसको define किया गया है तो जब हम बात करते है किसकी word offense की तो word offense की definition जो है हमें देखने को मिलती है कहाँ पर section number 2N में 2N में धारा 2N बताती है हमको कि जो है offense की क्या परिभासा होगी जब हम बात करते है offense की तो offense की परिभासा आपको एक बार read कर लेनी चाहिए offense means any act or omission क्या कह रहा है offense का मतलब क्या है कोई भी act or omission made by punishable by any law for the time being enforced and including an act in respect of which a complaint may be made under section 20 of the cattle trespass act 1871 ठीक तो यहाँ पर offense की जो definition बताई गई है इसमें दो चीज़ बताई गई है कोई भी act या फिर omission ठीक है made punishable by any law for the time being enforced मतलब या तो वो जो है कोई भी law इंडिया में applicable है मतलब IPC हो गया ठीक जो के crime से related है तो यहाँ पर कोई भी इंसान act कर रहा है या फिर omission कर रहा है सारे laws में भी अगर कोई भी इंसान कोई भी crime commit कर रहा है तो उसको क्या किया जाएगा उसको जो है पूरी तरीके से हम ये समझेंगे कि उसने offense किया है या फिर उसने section 20 के जो हमारा cattle trespass act है 1871 का उसके against भी complaint आई है तब भी वो जो है offense की परिवासा में क्या होगी offense की परिवासा में मानी जाएगी देखो अब यहाँ पर आप confuse मत होना Indian Penal Code ठीक Indian Penal Code 1860 ठीक अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझा देता हूँ बहुत छोटी सी हूँ बद important बहुत है CRPC हमारा क्या है देखो CRPC बच्चा अब देखिए कहाँ पर लिखते हैं इदर देखेगा नहीं आपको यहाँ लिखता हूँ ठीक है CRPC आपका क्या है procedural law है ठीक procedural law का मतलब क्या है यह हमें एक विधी बताता है क्या बताता है पूरी विधी बताता है एक ऐसा कानून है जो हमें एक विधी को जिसने crime commit किया है उसके किस तरीके से trial होगा किस तरीके से investigation होगी किस तरीके से inquiry की जाएगी और अगर वो दोसी पाया जाता है तो उसको क्या-क्या अधिकार दिये जाएगे या फिर जब उसके ऊपर दोस सिद्ध करने का मतलब जब उसके ऊपर allegation लगाए गए है और उसका मुकदमा चल रहा है तो उसको क्या-क्या अधिकार होगा कैसे इसका trial किया जाएगा फुलिस को क्या right सौंगे जिसके ऊपर allegation लगे है उसके क्या right सौंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि हमारा CRPC 1973 क्या है एक procedure बता रहा है कि समाज में जितने भी crime commit किये जाएंगे उन crimes का जो है क्या उन crimes का अगर किसी भी criminal के against में मुकदमा चलना है case चलना है तो उसको हम कैसे follow करेंगे ठीक तो इसी वज़े से इस पर बताया गया है कि ये एक static procedure है court जब भी किसी भी आदमी का criminal case सुन रही होगी तो उसको ये सारी चीज़े follow करनी होगी इसमें लिखे हुए accused के rights को accused को देना होगा victim के rights को victims को देना होगा जो दोनों partyों के advocate हैं उनके भी कुछ अधिकार है उनको देना होगा उसके बाद जो है बाती witnesses के अधिकार है वो उनको दिये जाएंगे और पूरे procedure को follow करने के बाद जो भी निसकर्षपे just साब पहुचेंगे तो उनके लिए एक ही static procedure बना दिया गया है लेकिन अगर हम crime होने की बात करें तो इसी वज़े से हम 1973 के इस act को क्या बोलते हैं procedural act बोलते हैं procedural act वाला question JLO के perspective से most important है जो कि आपके exams में पूछा जाएगा अब हम ये कहां से देखेंगे कि अगर किसी भी व्यक्ति को इसके procedure को follow करके convict करना है तो उसने crime कहां किया है उसने crime किया होगा इंडिया में applicable सारे ऐसे laws जिसमें crime को define किया गया है suppose Indian penal code क्या है हमारा एक substantive law है Indian penal code substantive क्यूं है उसका भी कारण बताता हूँ क्यूंकि वहाँ पर जितने भी offense इंडिया में punishable बनाए गए है उन सब की जानकारी दी गई है उसमें अगर कोई भी व्यक्त ऐसी चीजों को करते हुए पाया जाता है तो उसको कितनी punishment दी जाएगी ये सारी चीज़े कहां बताए गई है Indian penal code में बताए गई है ऐसे ही अगर हम दूसरे laws की बात करें जो हमारा atrocity act है या फिर हम बात करें prevention of corruption act की या फिर हम बात करें हमारे domestic violence act की या फिर हम बात करें POXO act की तो ये भी क्या है ये सारे भी crime against society है क्योंकि यहां पर अगर आप किसी के विरुत crime कर रहे हो तो ये माना जाएगा कि Indian जो है law में आपने कोई crime commit कर दिया है और उनकी भी prescribed punishment आपको उन acts में बताई गई है तो इन सारे substantive law में जहां पर आपको crime करने का तरीका या फिर किसी भी इनसान ने कोई ऐसा act किया है जो के IPC या India के other laws में लिखा गया है तो वो सारे laws क्या कहलाएंगे वो सारे laws आपके substantive law कहलाएंगे और उन substantive law के according कोई व्यक्ति crime करता है तो उसके बाद हम CRPC का रोल अदा करते हैं जब उस व्यक्ति का criminal trial को start किया जाता है तो CRPC का काम कब start होगा जब crime commit कर दिया जाएगा किसी भी व्यक्ति के द्वारा Indian penal code में या फिर other laws में ठीक तो ये याद रखेगा कि दोनों ही important चीज़ें मैंने आपको बता दी कि why Indian penal code और other laws जहां पर crime define है कि वो जो है हमारे substantive law होते हैं और CRPC को हम procedural law के अंदर क्यों रखते हैं क्योंकि ये JLO का most important question है पांचवे option के लिए सर जो नया आया है हो गया है exam pattern में तो उस exam pattern को जो है आपको अब आगे आने वाले RPSC के जतनी भी exam है उसमें follow करना होगा क्या-क्या changes हुए हैं क्या-क्या बदलाब हुए हैं यहाँ पर बताऊंगा तो 15-20 minute लग जाएंगे एक 15 minute का वीडियो आज 3 बज़े मैंने किया था कि आप लोगों को बता सको इसी बज़े से मैंने जो है क्या इसी बज़े से एक अरक से separate video बनाया है जाकर देख लीजेगा सारी detail पता लग जाएगी clear तो यहाँ पर offense अगर Indian Penal Code में बात करें तो offense की परिवासा कहा दी गई है section number 40 में word offense को define किया गया है Indian Penal Code के ठीक लेकिन JLO में आपका IPC नहीं आता है तो इससे आपको कोई मतलब नहीं है लेकिन हम जो offense की definition देखते हैं अगर हम CRPC के perspective से देखें तो section number 2N में हमको provide की गई है clear हूँ इतनी बात तो यह most important question है जो मैंने अभी आपको बताया substantive law वाला कि CRP substantive law क्यूं है और इस पर कई जगे जो है क्या कई जगे आपको देखने को मिलेगा कि means में भी जहाँ-जहाँ means होते हैं जो भी जुडीश्री के होते हैं उस पर यह question बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं clear अच्छा वही वीडियो देखकर पूछे है difficulty level बढ़ेगा नहीं difficulty level as such नहीं बढ़ेगा जो जेलो का standard है उसी benchmark पर पेपर आपसे पूछा जाएगा जुडीश्री के standard पर नहीं पूछा जाएगा अब बहुत ही ज़्यादा किसमत खराब हो और आयो कुछ और ही सोचके बैठा हो तो जुडीश्री वाला पेपर जेलो में दे दे वो बात अलग है लेकिन बस 5 option आएगे और उस वीडियो को देख लिए ना कैसे कैसे उनको solve करना है वो सारी चीज़े मैंने आपको बता दी है कि कनिका कह रही है चलिए आगे चलिए next question पर आईए section 2H of the code of criminal procedure code defines the term investigation charges inquiry या फिर offense ठीक then प्रक्रिया सहेता धारा 2H सब्द को परिवासित करती है जाच परताल जाच सुल्क जाच करना या फिर अपराद बताईए section 2H किसके बारे में बात करता है section 2N तो offense के बारे में बात करता है और section 2H किसके बारे में बात करता है investigation के बारे में बात करता है clear हुई इतनी बात और investigation किसके द्वारा की जाती है कल पूरा diagram बना के समझाया था तीन stages होती है अब आपको समझ में आया होगा इन तीन स्टेज इसका क्या-क्या मतलब है पहली होगी investigation दूसरी होगी inquiry तीसरी होगी trial और इसके बाद last जो स्टेज होती है judgment ठीक तो जो investigation हमारी किसी भी crime को commit होने के बाद पहली स्टेज मानी जाती है और इसको section number 2 h of criminal procedure code 1973 में define किया गया है और investigation की किसके द्वारा जाएगी investigation police officers के द्वारा ही हमेशा conduct की जाएगी FIR को लिखवाने के बाद में और जैसे ही ये FIR लिख जाएगी और यहाँ पर police अपनी final report क्या करेगी final report submit कर देगी section 173 of criminal procedure code 1973 के अंदर police को अधिकार होता है कि जो भी investigation की report आई है वो जो है पूरा conclude करने के बाद judicial magistrate साब को भेज दी जाती है जैसे ही final report submit की जाती है इस point पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर judicial magistrate साब अपना जो है mind apply करते हैं कि police officers की जो report है वो सही है या नहीं police report उनके पास सही आई है या नहीं या फिर क्या-क्या conflict इसके बनते हैं तो जहां से judicial magistrate अपने mind को apply करना शुरू करते हैं वहां से हमें देखने को मिलता है कि जो judicial magistrate जब तक यहाँ पर charge framing नहीं कर देते किसके against में accused के against में यह हमारी जो है stage कहलाती है inquiry की तो investigation की जो stage है वो first stage होगी और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यह जो है किसके द्वारा यह जो है हमारा पूरा का पूरा police के द्वारा ही की जाती है clear तो option number A is the correct answer of this question इतनी बात समझ में आई सारे लोगों को जो कल का यह diagram था अगर कल की class नहीं देखी है तो आज के बहुत सारे question गलत होने वाले हैं moving ahead next question पर चलते हैं victim is defined in the code of criminal procedure under section 2V, section 2WA, section 2WB, section 2T क्या कह रहे हैं पीडित को डंद प्रकिया सहता के अंतरगत परिवासित किया गया है कौन से section में 2V के अंदर 2WA के अंदर, 2WB के अंदर या फिर 2T के अंदर बताएं फटाफट word victim is very important for the prelims point of view जहां पर आपका JLO में तो सिर्फ एक ही एक्जाम होगा और word victim की बात करें तो यहां पर हमें बताया गया है कि पीडित कौन होगा या फिर पीडिता कौन होगी और इसको जो है हमारे कौन से amendment से 2009 के amendment से code of criminal procedure के section 2W के अंदर जोड़ा गया था तो यह जो है बहुत ही important question है इससे related कुछ और important question बनते हैं शायद यहां लिख रहा हूं तो दिखने रहा पहला कि यह 2W में इसमें victim define किया गया है प्लस victim के बहाफ पर कौन कौन लोग case file कर सकते है यह define किया गया है प्लस इस victim व्यक्ति को 2009 के criminal amendment से CRPC में incorporate किया गया है यह तीनो question आपके क्या हो जाते है तीनो question most important question हो जाते है exam prospective से ठीक तो एक बार victim की जो है हम literal meaning को समझ लेते हैं और क्या हमारे बताया गया है CRPC में इसको एक बार पढ़ लिजे क्योंकि important है और यहां पर क्या क्या चीज़ें आपको जो है victim को समझने के लिए आनी चाहिए victim means a person who has suffered any loss और injury caused by reason of the act or omission for which the accused person has been charged and the expression victim अब देखो यहां पर क्या बताया कि ऐसी कोई भी जो है गटना जो कि किसी व्यक्ति को कोई भी loss देती है injury देती है ठीक है और एक reason of act omission के थूँ जो है उस व्यक्ति को नुकसान पहुचाया जाता है उसको हम क्या बोलते है victim पीडित बोलते है दूसरी सबसे important बात कि अब victim के अंदर कौन-कौन आएंगे यह question आपका prelims में बेटा हमेशा पूछा जाता है ठीक तो यहाँ पर अब एक चीज़ समझने की कोशिश की दिएगा कि यहाँ पर मैं आपके तीर और question ready करा रहा हूँ कि victim includes victim जो है क्या-क्या include करते हैं यहाँ पर इस चीज़ को बहुत ज़्यादा समझने की जड़ुवत है victim includes his और her guardian क्या include कर रहा है his और her guardian को include कर रहा है पहला point के जो भी हमारा victim होगा पीडिता होगी चाहें लड़का हो या लड़का लड़की हो तो उसके जो parents होंगे वो जो है क्या वो जो है उसके parents और guardian होंगे वो दोनों ही जो है उसका व्याव पर case कर सकते हैं दूसरा his legal hair जो भी उसके legal hair LRs हैं वो भी जो है उसके वहाव पर case कर सकते हैं new clause WA inserted in section 2 of the CRPC added by the amendment act 2008 जो के हमारा 2009 में force में आया था 2009 में ये amendment किस date को force में आया था देखते हैं कौन बच्चा इसको comments करके बताएगा तो यहाँ पर याद रखने वाली बात सबसे ज़्यादा ये है कि जो हमारे legal क्या होंगे victim किस-किस को include करेगा his और हर guardian को और legal hairs को ठीक तो ये question आपका prelims में पूछा जाता है clear चलो ठीक very good Priyanka and Sajid Anshari 31-12-2009 को ये 2008 का amendment force में आया था very nice very nice very nice सभी बार 31-12 आखरी दिन था साल का और इसको याद रखेगा important question है prelims point of view से ठीक guardian और legal hire ही मैंने आपको बताया है इसके अलाबा कोई दोसरी चीज मैंने आपको नहीं बताई है तो B जो है इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा और इससे related ये सारे 5-6 question हम ऐसे हमसे पूछे जाते हैं moving ahead next question warrant case defined under section 2x of the CRPC as the case relating to an offense punishable with the death imprisonment of life, imprisonment for a term exceeding 3 years, exceeding 2 years, exceeding 1 year exceeding 1 year but not exceeding 2 year किसकी बात कर रहा है warrant case CRPC section 2x के तहत पूछ रहा है कि warrant case में क्या-क्या चीज़े include होती हैं तो जब आपने section 2x को खोल के देखा होगा warrant case के respect में तो आपको पता होगा कि warrant cases वो cases होते हैं जहां पर हमें देखने को मिलता है कि किसी भी व्यक्ति को ठीक कहां पर exceeding 2 years की punishment दी जाती है दो या दो साल से अधिक वाले जो तिने भी cases होते हैं उनको हम जो है कैसे warrant cases की तरह trial करते हैं और warrant cases का basic funda है सकती है clear तो warrant case का मतलब वो सारे cases जहां पर 2 साल से अधिक punishment है और अगर minimum punishment 2 साल से है अधिक और maximum की बात करें तो death sentence तक दी जाती है वो हम warrant cases में रखते हैं और 2X में इसकी definition दे रखी है warrant case का मतलब होता है case relating to an offense punishable with death, imprisonment of life, imprisonment for a term exceeding 2 years ठीक तो यहां पर याद रखने वाली क्या बात हमारी निकल कर आती है warrant मामला का मतलब मौत अजीवन कारावास या 2 साल से अधिक अबदी के कारावास की दंडन या अपराद से संबंदित मामला है मतलब अगर आप से कभी भी warrant cases के बारे में पूछा जाए WC के बारे में तो याद रखिएगा ऐसे सारे offenses जिनमें 2 साल से जादा की सजा का प्रावधान है क्या? सजा का प्रावधान है वो सारे लोग क्या करेंगे? वो warrant cases को जो है पूरी तरीके से जो है warrant cases में आएंगे और इसमें up to death penalty दी जा सकती है तो warrant cases की definition हमें यहाँ देखने को मिलती है इसी के बाद जो है अगर हम summon cases की बात करें ठीक तो summon cases में ऐसे सारे offenses जो के up to 2 years तक का punishment या फिर less than 0 से लेकर up to 2 years तक का punishment जिनमें होता है उनको हम जो है क्या बोलते हैं summon cases बोलते हैं clear यह दोनों ही question आपसे हमेशा prelims में पूछे जाते हैं और most important question है CRPC के perspective से clear हो इतनी बाद moving ahead next question पर आईए which one of the following which one of the following proceeding is a judicial proceeding निम लिखित में से कौन सी कारवाई निया एक कारवाई है investigation, inquiry and investigation, inquiry and trial trial and investigation ठीक जाँच परताल, पूस्ताच और जाँच, पूस्ताच और prediction, prediction और जाँच बताए फटाफट जल्दी से बताओ जार slow कर रहे हो questions पढ़ाने में मजा तो बहुत आ रहा है लेकिन आपकी speed जो है क्या है थोड़ी सी slow है फटाफट से बताए see see कलवाला चार्ट याद आ रहा है जिस बच्चे को कलवाला चार्ट याद आ रहा होगा ऐसे सारे questions चाहें किसी के ऊपर भी आ जाएं वो जो है इसको गलत अब नहीं करेंगे ठीक तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि directly आप देख सकते हो judicial proceeding की बात अगर मैं आपसे करूँ तो judicial proceeding कौन सी होती है जहां से जो है charge sheet को frame किया जाता है second stage से जहां से police report finally submit होती है और judicial magistrate अपना जो है क्या करते है mind apply करते है ठीक तो जो हमारी second stage होती है trial की जहाँ पर judicial magistrate खुद से उस police report को verify कर रहे होते है या फिर किसी से उसकी पड़ताल करा रहे होते है उसको हम inquiry बूलते है और उसके बाद charge framing हो जाने के बाद इसका जो है क्या होता है trial start होता है तो trial start हो जाने के कारण trial start हो जाने के बाद में हमें देखने को मिलता है कि inquiry और trial जो है हमारे किसके अंदर आती है जुडिशल प्रोसीडिंग के अंदर आती है याद कर लिया है कि अकल का चार्ट पेपर जल्दी से हाथ उपर करके बताओ फटाफट से जल्दी मुझे बताओ कि कल का जो मैंने आपको CRPC का पूरा एक लाइन पर पूरे CRPC को ड्रॉ करके बता कि जहां से क्राइम स्टाट होता है उसके बाद FIR होती है पुलिस अपनी कारवाई शुरू करती है उसके बाद पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है रिपोर्ट बनाकर सम्मिट करती है तो रिपोर्ट किस सेक्शन में बनाकर सम्मिट करेगी 173 में उसके बाद में अ सम्वंक के सजा है तो हमारा C-R-P-C काम करता है आपने आज हीłąट किया है सुनील गहलोजी तो कल की क्लस जो पहला बेसिक फंडा मैंने बताया था जहां पर हमने स्टार्टिंग class के questions करें थे उसको ध्यान रखिएगा उसको जरूर कर लीजेगा मिलेगा कहां study IQ judiciary के YouTube channel पर जाएगा YouTube पर वहाँ पर playlist में free JLO course के नाम से एक playlist है उसमें Indian constitution पूरा करा रखा है 12 गंटे में और CRPC का आज दूसरा lecture है clear और कल बेटा extra class है extra class मतलब 3 गंटे की class करेंगे जहां पर CRPC आज 25 section तक करेंगे और इसके बाद में हम आगे के sections को भी कल 100 तक करने का या 125 तक करने का target रखते है clear moving ahead तो option number C पूश्टाच और परिक्षण हमारे जो है किसके नियायक कारभाई के तहट आते हैं तो option C जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है moving ahead next question पर आजाईए summons cases means case relating to and of an punishable bit summons case का मतलब किसी अपराद से संबंदित मामला है जो डंडनिय है I think ये सबको आता होगा imprisonment for 10 year imprisonment for a term of 10 year imprisonment for a term exceeding 2 year imprisonment for a term not exceeding 2 year ठीक warrant cases के साथ ही क्या summon cases को समझाया है एक भी बच्चे का आंसर गलत ना आए सारे बच्चे आंसर सही करें एक भी बच्चे का आंसर गलत नहीं आना चाहिए सारे आंसर करो पहले तब आगे आगे वाले question को कराऊंगा बहुत easy question है summons cases का वो सारे cases जहाँ पर 2 साल से कम की punishment दी गई है उन सारे cases को क्या बोलते हैं हम लोग संबन cases बोलते हैं clear हो इतनी वर तो option number इसका डी जो है क्या हो जाएगा बिलकुल सही जवाब हो जाएगा दो बर्से अधिक की अवदी के लिए कारावास गलत क्या है हिंदी में गलत है क्या गलत है प्रीती शर्मा डी ये वाला क्यों पढ़ रहे हो बेटा ये पढ़ो ना दो बर्से अधिक की अवदी के लिए दो बर्से अधिक की अवदी के लिए कारावास इम्प्रिज्मेंट, नॉट एक्सीडिंट 10 एao हाँ, ओप्शन, इसका ओप्शन गलत है दो साल से कम होगा, अधिक नहीं होगा दो साल से कम की अबधी के कारावास को हम जो है किस में बोलते हैं, सम्न केसिज में बोलते हैं, क्लियर, हाँ गलती हो गई है ट्रांसलेशन करने में इसको जो है हिंदी वाले इस कुश्चन को नहीं पढ़ेंगे लेकिन कॉंसेप्ट समझ में आया दो कॉंसेप्ट हैं CRPC में दो ट्राइल हैं CRPC में वारंट केसिस और सम्मन केसिस और एक कोट अबसेशन ट्राइल है तो वारंट केसिस का ट्राइल कब कोट चलाएगी वारंट केसिस का ट्राइल जब चलाएगी जब ऐसे जिनकी पनिश्मेंट दो साल से ज़्यादा की है तो उसमें जो वारंट केस का ट्राइल दे रखा है section 225 से 260 के बीच में वहाँ पर जाकर हम trial वाले chapter में warrant trial को code जो है चलाएगी लेकिन जहाँ पर ऐसे offenses है जिनकी punishment दो साल से कम दी गई है उन सारे में क्या होगा उन सारे में summons trial चलाएजाएगा जो कि हमारे जो trial वाला chapter है वहाँ पर दे रखा है clear हाँ हिंदी वालों के लिए पर दो साल से कम का कारावास होता है वह सारे चीज जो है क्या होते है summons cases के अंदर आते हैं clear हाँ बिल्कुल bonus मिलना चाहिए ठेक है चलिए next question पर आते है next question पर आईए फटाफट से as per the code of criminal procedure amendment act 2000 act 5 2009 which inserted the clause WA in section 2 of CRPC the code which defines the victim a person who has suffered any loss or injury caused by reason of the act or omission for which the accused person has been include option a victim guardian option b victim guardian or legal hire option c victim neighbor option d victim close friend ठीक यही question मैंने अभी आपको थोड़ी दिर पहले समझाया है और यह question repeatedly RJS के paper में पूछा जाता है इसका year का amendment कौन सा था 2008 में और इसको force में कब लाया गया 31, 12, 2009 में ठीक तो यह दोनों date important हो जाती है और आप अगर legal क्या हम अगर victim के अंदर WA की definition में जाएं तो हमें देखने को मिलता है कि इसमें हमने incorporate किया है किसको हमारे victim guardian को और victim legal hire को और WA से जो है हमारे यह चारो important question बनते हैं जो आपको पता होने चाहिए ठीक तो यहां पर अब आप याद कर लीजिए इसको के हम victim के अंदर किसको include कर रहे है victim के guardian को और victim के legal hairs को clear तो option number B is the correct answer of this question clear चलिए आगे चलते हैं next question पर next question आपके screens पर in cognizable cases the police have power to option A investigate accept the power to arrest without warrant option B investigate and power to arrest without warrant only after seeking the permission of magistrate option C investigation include the power to arrest without warrant option D investigate and arrest without warrant only after informing the magistrate having jurisdiction to inquire into or try the offense ठीक संगे मामले में police को निमलिखित अधिकार होते हैं कौन-कौन से अधिकार होते हैं बताइए फटावट से Cognizable cases में police को अधिकार होता है कि वो जो है investigation कर सकती है किसी भी matter का और किसी भी व्यक्ति को without warrant जो है arrest कर सकती है तो बिना warrant के गिरफतार करने की सक्ति सहित जाच करने का जो है क्या अधिकार होता है संगे मामले में किसको officer of police को या फिर investigation officer को तो option number C is the correct answer of this question हमें नहीं दिख रहा अच्छा अब दिख रहा है moving ahead next question पर आईए next question आपके screen पर the state government may buy notification declare any citizen or town for the purpose of CRPC as population metropolitan option A राज सरकार अधिसूचना द्वारा किसी भी सहर को या कस्वे को CRPC के प्रायोजन के लिए घोसित कर सकती है क्या हमारे metropolitan area ठीक तो यहाँ पर ऐसे कौन सा area होगा जिसको हम metropolitan area declare कर सकते हैं सबसे पहले आपको यह बताना ही है ठीक हिंदी बाले फटा फट से पढ़ ले section number कौन से section सबसे पहले किस section में metropolitan area की बात की गई है ठीक तो हमारे यहाँ पर section number किस में यही कोशन था section number 8 और CRPC ठीक में हमें बताया गया है कि ऐसी सारी area या ऐसे सारे सहर जहां पर आबादी 10 लाग से जादा है कितनी 10 लाग से जादा है उन सारे areas को state government चाहे तो official notification लाकर क्या declare कर सकती है metropolitan area declare कर सकती है ठीक और इनी areas के अंदर जो हमारे judicial magistrate first class होते है उनको जो है same power दी जाती है किसको metropolitan magistrate को ठीक तो अगर metropolitan area की बात आएगी तो section 8 याद रखना है और CRPC में 10 लाग से जादा population वाले जो area को जो है क्या कर सकती है सहर को state government कौन declare करेगा राज्य सरकार किसमे official gadget में कहाँ पर official gadget में या फिर notification लाकर किसी भी area को metropolitan area declare कर सकती है ठीक और यहाँ पर जितने भी magistrate होते है उनको क्या बोला जाता है metropolitan magistrate बोला जाता है या फिर cmm chief metropolitan magistrate बोला जाता है clear तो metropolitan magistrate और chief metropolitan magistrate में अगर हम powers की बात करें तो same देखने को मिलती है बसरते वो उस area के magistrate है जहाँ पर जो है क्या जहाँ पर 10 लाक से ज़्यादा आबादी है ठीक तो option number क्या होगा exceeding 10 lakhs कौन सा आंचा सही होगा option number a is the correct answer ठीक महानगरिय जिसका महानगरिय जिसका 10 लाक से अधिक है clear तो option number a is the correct answer of this question clear moving ahead एक बार section 8 को read कर लो section 8 of the CRPC deals with the metropolitan area the state government declares a city or the town as a metropolitan area whose population is more than 1 million 1 million मतलब 10 lakhs या तो 10 lakh रिखा आ सकता है 1 million भी question में आपसे option में देखने को मिल सकता है clear तो option number option number क्या होगा option number a is the correct answer of this question clear चलो आगे चलते हैं next question पर which one of the following statement is true इस तरी के भी सवाल JLO में देखने को मिलते हैं निम लिखेद में से कौन सा कतन सत्य है option a the state government shall establish a court of session with the consultation of high court option b the government shall establish the court of session option c the high court shall establish the court of session option d the supreme court shall establish the court of session ठीक क्या पूछ रहा है कि इन में से कौन सा कतन सत्य है ये चीजें आप से पूछी जा रही हैं बताए फटा-फट से इसका क्या सही answer होगा यार इतने सारे बच्चे live देख रहे हो classes को और इतनी अच्छी classes बनके आ रही है आपके लिए जहां पर आप पहले paper constitution को complete कर चुके है दूसरे paper CRPC के जो procedural paper है उसका पहला act चल रहा है ना तो session को like करना है ना ही session को किसी के साथ share करना है हमने तो कसम खा रखी है YouTube पर खोल के बैठ जाएंगे 6 वजे सर आएंगे जोतना बताना है बता जाएंगे और ऐसे ही class खतम होगी हम बंद करके रख देंगे like और share करने में भी जो है hesitation हो रही है तो classes करने में कितनी hesitation होती होगी बेटा अगर यही paid classes होती ना और इसी के लिए 10 या 15,000 रुपे किसी coaching institute में दिये होते तो वहाँ पर एक एक चीज और एक एक minute जाकर हर चीज जो teacher बोल रहा होता उसको सुन रहे होते clear लेकिन आप लोगों का इतना सारा मुझे प्यार मिल रहा है सीरीज से और इतने सारे लोग मेरे साथ daily जुड़ते हैं तो मेरा भी motivation जो है बहुत जादा high हो रहा है और इसी वज़े से high motivation के साथ मैं जो है आपके लिए इतनी मेहनत करने के बाद आपको English और Hindi में सारे सब्जेक्ट के एक-एक ऐसे MCQs जो JLO में आ सकते हैं या फिर आएंगे उनका जो है पूरा compilation ready करके दे रहा हूँ clear यार पहले जिस जिस बच्चे ने constitution किया है seriously comment करके बताना वीडियो पर के 12 घंटे constitution मेरे साथ पढ़ने के बाद अगर आप previous year JLO की paper लगा रहे हो तो आपको ये चीज़ पता होगी कि आपका constitution का level कहां से कहां पहुंच चुका है और easily 40, 42, 45 marks लाना constitution के paper में आसान है जिल लोगों ने constitution के 12 घंटे लगातर मेरे साथ पढ़ा है Very good यही motivation चाहिए यही जोश चाहिए कम से कम 50 बच्चे सीरीज से select होकर मेरे को call करेंगे या मेरे telegram गुरूप पे लिखेंगे कि सर आज JLO का result आया है और हमने आप से पढ़ा था और हमारा JLO में selection हो गया उस दिन असली खुशी होगी अभी हमें इतना खुश होने की जरुवत नहीं है clear चलिए आगे चलते हैं इसका जो सही answer है वो है option number B is the correct answer state government shall establish the court of session तो option number B जो है इसका बिल्कुल सही answer है next question पर आते है moving ahead next question पर आईए sir 40% qualify criteria है but merit list में 160 number लाने है 40 number पर paper लेना easily selection हो जाएगा अलगी confidence आ रहा है classes करके आना भी चाहिए यार इतनी मेहनस से पढ़ा रहे हैं और इतनी मेहनस से आप लोग पढ़ रहे हो जिन लोगों के पास 100% dedication है कि इस बार JLO निकालना है उनके लिए तो best classes है best to best classes है अभी 30 September तक आपको MCQs करा कर सारा subject को रियाद करा दूँगा उसके बाद आपके लिए marathon classes लगाँगा special जहाँ पर 8-8 गंटे 7-7 गंटे में हर एक लोग के subject को हम पूरा bear act के सहत cover to cover करें पूरा cover to cover cover करने वाले हैं और एक-एक sections के जो छूटी बारी की या questions के तहत रह जाएंगी उनको भी cover करने वाले हैं clear? पढ़ते टाइम मेरी आवाज सुनाई देती है इतना ही होने लगेगा ना जब MCQ solve कर रहे होगे exam hall में बैठके और जब read कर रहे होगे तो यही question वहाँ पर होंगे और वो अवाज गूजेगी कानों में के इस question का सही answer ये है तो समझ लेना के मेरा पढ़ाया हुआ success रहा और मैंने जो आपके साथ महनत की और आपने जो मेरे साथ महनत की दोनों की महनत रंग लाई clear? merit की tension मतलो पढ़े इतना लो ना के merit की सोचने ही नहीं पढ़े Constitution पढ़के देखा है जिन लोगों ने पढ़ा है उनको पता है CRPC में इतने सारे बच्चे क्यूं आ रहे हैं उनको पता है ना CRPC जिस दिन खतम कराएंगे अपूर सर उस दिन ऐसा complete होगा के फिर JLO, APO के कोई भी एक्जाम रोखने वाले नहीं है ये सारी चीज़े मैं कोई जब क्लास नहीं ले रहा हूँगा उसके बाद बता दूँगा कितने question attempt करने चाहिए कितने नहीं करने चाहिए Let's come to the next question Chief Judicial Magistrate में Pass a Sentence of Imprison में Pass a Sentence Option A Sentence of Imprisonment Not Exceeding 7 Year Sentence of Life Imprisonment Death Sentence Sentence of Imprisonment Exceeding 7 Year मुख्य नयाएक Magistrate पारित कर सकता है कारावास की सजा अधिक से अधिक 7 वर्स आज इवन कारावास मौत की सजा या 7 वर्स से अधिक का कारावास ठीक इस question का answer दीजे इसके बाद मैं आपको एक चार्ट बनाकर कुछ important चीज़े समझाने वाला हूँ और वो चार्ट आप मेरे साथ-साथ बनाएंगे जिससे कि आपके JLO में आने वाले 10 question CRPC के ठीक होंगे ठीक तो जब हम बात करते हैं किसकी Chief Judicial Magistrate की तो हम देख सकते हैं Chief Judicial Magistrate को power है कि वो जो है कितना 7 साल तक की imprisonment दे सकता है clear कितने साल तक की 7 साल तक की Chief Judicial Magistrate साब जो है क्या कर सकते हैं imprisonment दे सकते हैं तो option number A जो है इसका बिल्कुल सही जवाब हो गया बच्चा अब आप मेरे साथ एक चार्ट बनाईए अपने जो है किस पर अपने जो है उस पर फटाफट से चलिए पहले तो Criminal Procedure Code के जो Courts की हाईरार्की है उसको समझ लीजिए ठीक दो तरीके से समझना है पहला आपको क्या करना है पहला आपको Normal Areas के बारे में समझना है किस के बारे में Normal Areas के बारे में समझना है ठीक दूसरा Metropolitan Areas के बारे में समझना है जहां की आवादी 10 लाग से ज़्यादा है clear 10 लाग से ज़्यादा है और State Government ने Official Notification लाकर क्या किया है Declare कर दिया है कि ये area Metropolitan Area कहलाएंगे ठीक तो सबसे पहले अगर हम किसी भी स्टेट में सबसे नीचे वाले कोट की बात करें तो वो होते हैं Judicial Magistrate First Class ठीक दूसरे की बात करें दूसरे की बात करें तो वो होते हैं Judicial Magistrate Judicial Magistrate Second Class is the Last Court उससे पहले होते हैं हमारे Judicial Magistrate First Class clear तीसरे इससे उपर जो आते हैं वो आते हैं हमारे Chief Judicial Magistrate कौन आते हैं CJM Chief Judicial Magistrate इनको बुला जाता है इसके उपर की अगर बात करें तो हमारे आते हैं Court of Session जिसमें आपका Session Judge होंगे ठीक और इसके काम को हलका करने के लिए Additional Session Judge बिठाए जाते हैं क्या बिठाए जाते हैं Additional Session Judge बिठाए जाते हैं प्लस इनके सब और इसके नीचे एक Post रखी गई है जो जिसको नाम दिया जाता है क्या Assistant Session Judge ठीक Assistant Session Judge इनको जो है बिटा बोला जाता है लेकिन ये Court of जो है हमारा सस्त्र नियाले होता है उसी में जो है क्या ये तीनों जजज हमें देखने को मिलते हैं एक होता है हमारा मुख नियाइदीज जिसको हम क्या बोलते हैं जिसको हम सैसन जजज बोलते हैं सैसन जजज के पाद बहुत सारा काम होता है उनके काम को हलका करने के लिए addition होता है और उससे नीचे क्या होता है उससे नीचे जो है हमारे assistant session judge होते हैं उसके उपर court of session के उपर होती है हमारी state की high court क्या होती है state की जो high court होती है वो होती है तो इस तरीके से क्या होता है इस तरीके से हमारे कोर्स की हाइरारकी होती है बहुत अच्छे बहुत सारे लोग अपने आप comment में लिखते जा रहे हैं और वो सारे ही लोग बिलकुल सही लिख रहे हैं इसका मतलब बहुत अच्छी तरह पड़ लिया था जो जो बताया गया है ठीक, तो ये तो हो गई हमारे normal courts की hierarchy, अब अगर metropolitan area की बात करें, तो metropolitan area में आपको देखने को मिलता है, कि हमारी hierarchy इसी तरीके से रहेगी, लेकिन ये 10 लाग से ज़्यादा के area है, जहाँ पर state government ने official notification में इनको metropolitan city declare कर दिया है, तो इसमें जो name होगा, वो होगा हमारा सबसे पहल equivalent होगा और इसके पास same power होगी, clear हुई इतनी बात, दूसरा इससे उपर आएगा एक हमारा cmm, ठीक, cmm मतलब chief metropolitan magistrate और इनकी समान पावर होगी, जो हमारे chief judicial magistrate हैं, उसके बिलकुल comparison में, court of session में, तीन ही court देखने को मिलेंगी, पहले court of session में, आपको session judge साब मिलेंगे, इनके नीचे एक post और बनाई जाती है, that is called assistant session judge, clear, और यहाँ पर आपको उपर high court दिखाई देता है, अगर हम किसकी बात करें, metropolitan magistrate की बात करते हैं, तो, अब यह चीज आपको, यह हमारे courts की hierarchy है, metropolitan area की, और यह normal areas की, clear हुई इतनी बात, अब यहाँ पर एक एक करके समझते हैं, कि क court कितनी punishment दे सकता है, और कितना fine लगा सकता है, इससे क्या होगा, इससे हमारा, जो magistrate है, यह magistrate के courts हैं, वो कितने तक के मुकद में सुन सकते हैं, यह भी हमको पता लग जाएगा, और हमारा, जो section number 26, 27, 28, 29, 30 में बात बताई गई है, वो सारी चीजें आपको यहीं पर समझ म आने वाली है, नीचे से start करें, या उपर से start करें, यह बताईए, उपर से बताना सुरू करूं, या फिर नीचे से बताना सुरू करूं, hierarchy नीचे से उपर जाती है, तो चलिए, नीचे से ही हम जो है, start कर लेते हैं, बेटा, याद रखना बहुती, यह chart paper बना लो, कहीं भी पेपर पर, और आपको यह माल लेना, judiciary, APO, APP, या law के किसी भी paper में, अगर इन question से, इस section से question आएगा, तो गलत करके नहीं आओगे, judicial magistrate, second class की जो power है, उसकी power है, कि वो एक साल तक की क्या कर सकता है, एक साल तक की किसी को सजा सुना सकता है, या 5000 रुपे तक का, जो है, fine impose कर स सकता है, that is clear, judicial magistrate के, जो power है, वो है, एक साल तक के cases को सुनना, और 5000 रुपे तक के fine लगाने वाले मुकदमों को, judicial magistrate first class, जो है, हमारे सुनेंगे, दूसरा, अगर हम बात करें, judicial magistrate first class की, और metropolitan magistrate साब की, तो इनके पास क्या power है, इन दोनों के पास समान power है, तीन साल तक की punishment क matter ये सुन सकते हैं, और 10,000 रुपे तक का fine भी impose कर सकते हैं, क्या समझाया, कि तीन साल तक की, जो है, क्या की जाएगी, तीन साल तक की, जो है, metropolitan magistrate साब, judicial magistrate first class की, दोनों की same power है, तीन साल तक के, सारी की सारी चीज़ें क्या की जाएगी, तीन साल तक के, मुकदमे ये सुने देंगे, clear, और ये चिप का हुआ question है, याद कर लेना, उसके बाद आते हैं, chief judicial magistrate और chief metropolitan magistrate, तो chief judicial magistrate और metropolitan magistrate साब, जो हंगे भाई साब, इन दोनों की भी same power है, कि ये जो है, क्या कर सकते हैं, 7 साल तक की, तो सजा दे सकते हैं, और fine के रूप में, कितना भी fine, any amount of fine को लगा स तो याद कर लेना, बिल्कुल chip का हुआ question मिलेगा, ये भी हमारे, चाहें हम CMM की बात करें, या फिर हम chief judicial magistrate साब की बात करें, दोनों ही जो है, क्या, दोनों ही हमको same punishment और powers दी गई हैं, अब आईए इससे उपर वाले coat पे, इससे उपर वाला coat है, coat of session, तीन magistrate देखने को मि पहलेंगे, पहला होगा हमारा session judge, दूसरा होगा additional session judge, और तीसरा होगा assistant session judge, तो जब हम बात करते हैं, session judge की और additional session judge की, तो इनके पास power है, कि ये कोई सी भी punishment दे दे हैं, मतलब ये कोई सी भी any punishment दे सकते हैं, clear, और any amount of fine भी लगा सकते हैं, clear हुई बच्चा, तो ये हमारे session judge, और additional session judge की बात कर रहा हूँ, assistant पर मत जाना, दो चीज़े बता रहा हूँ, कि यहाँ पर हमारे दोनों ही जगा, चाहिए metropolitan area और normal area में, अगर court of session में मुकदमा है, additional session judge के पास है, तो इनके पास power है, कि ये कोई भी punishment दे दे, life imprisonment भी दे सकते हैं, लेकिन life imprisonment को, उनको क्या करना होगा, high court से confirmation लेनी होती है, जब हम last के sections में चलेंगे, तब मैं इसको आपको पढ़ाऊँगा, अभी punishment पर focus करो, बनना बहुत सारी चीज़े mix हो जाएंगी, और समझ में नहीं आएगा, ठीक, तो session judge, additional session judge के पास power है, चाहे normal area हो, या फिर हमारा court of session, मतलब metropolitan area हो, ये कोई भी punishment दे देंगे, और कितना भी fine लगा देंगे, अब इनके जो junior होंगे, असिस्टेंट से संजज, वो जो है कहाँ पर, दोनों ही areas में, कितना, ये जो है, दोनों ही, क्या कर सकते हैं, 10 साल तक की सजा सुना सकते हैं, और any amount of fine को provide करा सकते हैं, याद कर लेना इसको, ये question बहुत ज़्यादा important है, assistant और additional में सबसे ज़्यादा गलती करके आते हो, और हर paper में यही गलती दोराई जाती है, कि assistant additional, या तो additional से संजज का पूछ लिया जाएगा, तो assistant वाली लगा दोगे, assistant का पूछ लिया जाएगा, तो additional वाली लगा दोगे, assistant जो होगा, वो 10 साल तक की सजा द state का हो, तो अगर हम high court की बात करें, तो high court के, जब court of session के पास सारी power है, तो high court के पास भी सारी power है, कि वो कोई भी punishment दे दे और कितनी भी fine लगा दे, क्या ये चीज समझ में आई है, अगर समझ में आई हो, तो फटाफट से session को like कर दो, और comments box में एकदम fire बना के भेज़ दो, के sir, आग लगा दी, JLO के 10 question तैयार हो गए है, इसी के इर्दगिर्द आपको section 27, 8, 29 और 30 से, इन से ही जो है, आपको 10 question देखने को मिलेंगे, कितने देखने को मिलेंगे, 10 question देखने को मिलेंगे, previous year question उठा कर देख लीजिएगा, और इस chart paper को बना के रख लो, कहीं पर अपने bear act के पहले page पर ही बना लो, या फिर अगर section 28, 27, 29, 30 के पास जगा हो, तो इसको बना लीजिए, चलो, अब इससे related जितने भी question आएंगे, आज के session में और कल के session में गलती नहीं होनी चाहिए, अब भी बना लो, पूरा जैसे जैसे बताया है, skin shot लिलो, ऐसे ही चिपका लेना अपने घर पे, ठीक है, चलो, अगले question पर आजाओ, फटा फट से, most important 10 question इससे आपके cover होंगे, moving ahead, next question पर आईए, the local jurisdiction of a judicial magistrate is under the control of state government, high court, the high court of chief judicial magistrate, none of the above, ठीक, नियाएक magistrate का, इस्थान ये छेतरा अधिकार किसके नियंतर में होता है, राजसरकार उच्छ नियाले, मुख्य नियाएदी इस magistrate द्वारा उच्छ नियाले, उपरुक्त मैं से कोई नहीं, answer this, आग तो answer करिए, very nice, local jurisdiction of judicial magistrate is under the control of हमारा high court by the chief judicial magistrate, most important question for the prelims, बहुत सारे लोगों ने गलत answer किया है बिटा, याद कर लेना कि जब हम बात करते है, local, किसकी local jurisdiction of judicial magistrate, वो जो है, किसके अंदर होता है, cgm के अंदर होता है, और cgm के through, high court के through cgm तक ये सारी चीज़ें पहुचाई जा के नियाएक magistrate के द्वारा उच्चे नियाले के समर्थन के बाद में, तो option number c is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आजाओ फटाफट से, who can makes a rule or give special order from time to time consisting with the CRPC as to the distribution of business amongst the subordinate judicial magistrate, ठीक, ये भी बहुत ज़्यादा important है, CRPC के अनुसार, नियम कौन सा, नियम कौन सा बना सकता है, या समय समय पर विशेस आदेश दे सकता है, PC अदनेस नियाजी मजिस्टेट के बीच में, विविसायक के वितरण के समबंद में, ठीक, उपर नीचे हो गया है, कि मतलब यहाँ पर आपसे सीधे पूछा जा रहा है कि अगर हम CRPC के according देखें, तो distribution among the subordinate magistrate या subjudicial magistrate जो नीचे वाले जजिस होते हैं, उनके बीच में कौन करते हैं, ठीक, तो बताइए, यहाँ पर CGM का काम होता है, कि Chief Judicial Magistrate साब जो होंगे, जो नीचे वाले उनके court है, judicial magistrate first class, judicial magistrate second class, उसको जो है क्या करेंगे, उसको cater करे जाएंगे, यह सारी जिम्मेदारी किस के पास होगी, CGM के पास होगी, तो option number D is the correct answer of this question, clear, moving ahead, next question पर आएए, the number of the court of judicial magistrate in a district is decided by, क्या कह रहे है, कि number of the judicial magistrate एक district में कितने होंगे, यह किस के द्वारा decide किया जाएगा, high court के द्वारा, state government के द्वारा, supreme court के द्वारा, या फिर governor के द्वारा, किस जिले में, नियाए, magistrate के नियालों की संक्या, किस के द्वारा तै की जाती है, option A, उच्च नियाल है, राज्य सरकार, supreme court, या फिर, राज्यपाल, जल्दी जल्दी answer करिए, बेटा, बहुत सारे question अभी बच रहे हैं आपके, ठीक, ये कितने number of judicial magistrate court होंगे, कितने number of districts में, ये जो है कौन, राज्य सरकार, डिसाइड करती है, तो option number B, इस दी correct answer, बहुती easy question है, moving ahead, next question, as per the section 24 of CRPC, a person is eligible to appoint as a public prosecutor, only if he has been in practice as an advocate, not less than 10 years, 5 years, 3 years, 7 years, CRPC की धारा 24 के अनुसार, कोई व्यक्ति, लोक अभियोजक के रूप में नियुक्त होने के लिए तभी पात रहे, जब वह कम से कम, एक वकील के रूप में practice कर रहा हो, 10 वर्स, 5 वर्स, 3 वर्स, या फिर 7 वर्स, ठीक, तो यहाँ पर 2 question यहाँ, अब 24 आ गया, 24 पच्चिस का explanation दे देता हूं, फिर उस 25 और 25 ए से सबसे ज़्यादा question prelims prospective से बनते हैं, जो के हमारे JLO के लिए और APO के लिए तो must मिलेगा, क्योंकि बात ही किसकी कर रहा है, public prosecutor, assistant public prosecutor, और directorate of prosecution की यह तीनों section बात करते हैं, clear? clear? तो यहाँ पर आपको क्या बता रहा है, यहाँ पर आपको section 24 CRPC के respect में पूछ रहा है, कि public prosecutor को बनने के लिए, क्या basic eligibility criteria है, तो basic eligibility criteria की अगर हम बात करें, तो आपकी जो section 24 की requirement है, कि ऐसे सारे लोग, जिनका practicing experience कितना है, 7 साल का हो चुका है, उनको राज्य सरकार चाहे, तो राज्य सरकार चाहे, किसके recommendation पर district judge के, किसके district judge के recommendation पर क्या कर सकती है, 7 साल के experience के बाद, public prosecutor appoint कर सकती है, तो यहाँ पर important question कौन कौन से बन रहे हैं, यह देख लीजे सबसे पहले, कि क्या क्या चीज़े आप से पूछी जा सकती है, देखो, अब यहाँ पर आपको समझने वाली बात क्या है, option number D तो इसका सही answer है, और D में आपके, जो यह बात लिखी का है, section 6, sub clause A, जो के हमारा amendment स जोड़ा गया है, यहाँ पर आपको बताया गया है, कि आप अगर किसको किसी भी व्यक्ति को, जो है, public prosecutor appoint करना चाते हो, या additional public prosecutor किसी district में बनाना चाहरे हो, तो उसके लिए 7 साल का अनुभव अनिवार रहे है, clear, अब यहाँ पर सबसे बात, important बात ये भी है, कि कौन कौन से question इससे आपके बनते है, सबसे पहले, कि आपका public prosecutor को किस section में define किया गया है, that is 24, ठीक, APP को किसमें define किया गया है, that is 25, section 25, फिर, directorate of prosecution को किसमें define किया गया है, यह question आपसे पूछा जाता है, तो directorate of prosecution की जब बात करते हैं, तो 25A में इसको जोड़ा गया है, किस amendment से जोड़ा इसको भी आपको जो है क्या बताना है डिरेक्टोरेट प्रोजीक्यूशन का क्या काम होता है ये चीज़े क्या करते हैं अब अगर किसी को पीपी बनना है मतलब जो है क्या बनना है अगर किसी को पीपी बनना है मतलब पबलिक प्रोजीक्यूटर बनना है या एपीपी बनना ह तो यह जो है, हर एक district में appoint किये जाएंगे, और हर एक court में एक जो है क्या होगा, हमारा PP होगा, जो के हमारे सरकारी caseों की सुरूबात करेगा, या सरकार का पक्च हर जगे रखेगा, इसी वज़े से सरकारे क्या करती है, हर एक जगा आपने APP को और PP को appoint करके रखती है, अब इ इतना experience है, यह 7 साल का, अब एक special public prosecutor होता है, उसके लिए 10 साल का practicing advocate का experience आपको चाहिए होता है, अब आपके, अगर आप किसी भी district court में practice कर रहे हैं, तो आपके जो भी district judge होंगे, वो आपका name जो है, refer करेंगे किसको state government को, कि यह एक व्यक्ति है, फला इनका नाम है, इतने साल से practice कर रहे हैं, और यह जो है, क्या है, यह यहाँ पर अब public prosecutor या assistant public prosecutor बनने के लिए पूरी तरीके से eligible हैं, ठीक, तो क्या होगा, कि जब आपका name district magistrate के द्वारा recommend किया जाएगा, उसके बाद state government, जो है, क्या चाती है, जितने लोगों को चाती है, कि experience के basis पर selection करना, वो एक list जारी करते हैं, उसके बाद उनको APP और PP appoint कर दिया जाता है, लेकिन APP और PP के लिए आपका law करने के बाद एक exam भी होता है, जिसको हम APOs, APP या फिर जो है various name से जानते हैं, वहाँ पर आपके पास अनिवारा है कि आपने law की degree ली हो, और state bar council में registered हैं, तो आप इन सारी चीज़ो को क्या कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को जो है, इन सारे exams को दे कर भी direct PP बन सकते हैं, लेकिन practice जो हमारे बार से जो select होकर आएंगे, मतलब experience के business पर select होकर आएंगे, वो section 24, 25 और 25 AK according यहाँ पर procedure बताए गए हैं, तो इस area से भी हमारे बहुत सारे question बनते हैं, जो मैंने आप आपको यहाँ पर बताए हैं, तो कितना experience होना चाहिए आपको अगर मतलब public prosecutor बनना है, तो 7 साल का practicing advocate का experience होना चाहिए, और DM साव आपके district magistrate साव आपके नाम को recommend करें, तब ही आप जो है क्या कर सकते हैं, PP बन सकते हैं, option D is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आएए, subsection 1 of section 124 of CRPC, after the word public prosecutor, the word inserted are, option A, only one or more additional public prosecutor, option B, two or more additional public prosecutor, option Z, at least five additional public prosecutor, option D, none of the above, जल्दी से हिंदी वाले भी पढ़ ले हैं, जल्दी से इसको answer करो बेटा, फटा-फट से, 4-5 question और बच रहे हैं, बनना छूट जाएंगे, देखो, अगर हम section 24 sub clause 1 की बात करते हैं, जहां public prosecutor के बाद word को add किया गया है, वो word कौन सा है, one or more additional public prosecutors है, that is, option number A is the correct answer of this question, clear, तो यहाँ पर आप जो है, इसको पूरी तरीके से पढ़ लीजेगा, section 24 clause 1 को, यह question भी आपके prelims point of view से बहुत जादा important है, moving ahead, who is authorized to appoint a public prosecutor for a district, एक district के public prosecutor को, जो है क्या, कौन authorized करता है, और appoint करता है, कौन उसको appoint करने के लिए authorized है, option A, high court, state government, district judge, और district magistrate, बताएं फटाफट से, जिले के लिए, लोक अभियोजक, नियुक्ति करने के लिए, कौन अधिकरित होता है, उच्चनियाल है, राज्यसरकार, जिला, judge या फिर, जिला, magistrate, यार, फटाफट से ना, अब, एक काम कर दो, इसका तो answer करी दो, उसके बाद जो है, दो-तिन कोश्चन और है, उसको मैं फटाफट से करा देता हूँ, उससे पहले, session को एक बार like कर दो, जवर जस तरीके से like कर दो, सारे लोग, जितने भी लोग मेरे साथ live है, फटाफट session को like कर दो, जल्दी से, करिए, section 25 मतलब, APP, PP और directorate of, कल के लिए कितने section ready करने है, बताता हूँ भी, पहले इसको 25 तक खतम करो, आज 25 तक का target था, मज़ा नहीं है ता, दो-चार question छूट जाते हैं, वह ही important हुए, आगए paper में तो फिर उगडबड हो जाएगी, कर दिये, सब लोगों ने तो नहीं किया, सब ने नहीं किया, मान ही नहीं सकता, इतने सारे live हैं, like, sexy, that is very wrong, चलो, मज़ा करने का मूर्था, question पर आजाओ, फटाफ़ टाइम नहीं है, ठीक, who is the author to appoint the public prosecutor for district, public prosecutor को जो है, district में appoint, किसके द्वारा किया जाता है, जो है, state, district, magistrate, जो है, क्या होंगे, list बनाएंगे, list बनाने के बाद में recommend करेंगे, किसको हमारे state government को, और state government उसके बाद appoint करेगी, लेकिन recommendation दी जाएगी, जिला magistrate के द्वारा, option number D is the correct answer of this question, moving ahead, a person shall be eligible to be appointed as the additional public prosecutor, only if he has practiced as an advocate, not less than, APP की बात कर रहा है, 25 को खोल के देखिएगा, 7 साल के experience का requirement होती है, APP बनने के लिए, ठीक, तो कितना 7 साल का, इसका answer दिख गया था, चलो, दिख गया होगा, गलती से, 7 year का experience चाहिए, ये APP और पीपी दोनों ही बनने के लिए, option C जो है, इसका सही जवाब है, section 25 of CRPC makes the provision for the appointment of section 25 में, किसकी बात की गई है, public prosecutor, assistant public prosecutor, public authorities, government representative, सरकारी वकील, सहायक, लोक अभ्यूजक, सार्वजनिक प्रादीकरन, या फिर सरकारी प्रतिनिधी, किसकी बात करता है, बताईए, assistant public prosecutor की बात करता है, section 25 of criminal procedure code 1973, ठीक, moving ahead, next question, अंडर which section of the criminal procedure code, directorate of prosecution is established, ठीक, 25, 25A, even 167A, या फिर 45B, ठीक, तो directorate of prosecution, किसमें define किया गया है, 25A of CRPC में, धारा 25A बताती है, हमें जो है, किसके बारे में, directorate of prosecution के बारे में, clear, option number B is the correct answer, moving ahead, अब आईए, 25A, directorate of prosecution को, किस amendment से, CRPC में जोड़ा गया था, ये important question है, बताईए, फटाफट से, 2008 के से, 2005, 2009, या फिर 1978 के amendment से, 2005, very nice, साजे दंसारी, बहुत अच्छी तयारी चल रही है बिटा, बिल्कुल सही जवाब दिया है, amendment के साथ साथ date की याद कर ली है, very nice, ऐसे ही student है, जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, और उनका इस पार जे येलो निकलने वाला है, आप भी इतनी मेहनत करो, amendment की date याद करके रख दो, ठीक, net खतम हो गया, advocate बलविंदर जी, कोई बात नहीं, अब class भी खतम होने वाली है, एक दो question रह गए है, 25A को जो है insert किया गया है, किस से CRPC के amendment 2005 से, clear, moving ahead, next question पर चलते हैं, डिरेक्टोरेट और प्रोजीक्यूशन, शेल फंक्शन अंडर दी administrative control of, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, होम मिनिस्टर, हैड अफ दी, होम डिपार्टमेंट अफ दी, इस्टेट, अभी हो जग निर्दे सक्किस के, प्रसासनिक नियंतर में कार्रे करेगा, सुप्रीम कोर्ट, उच्चनियाले, ग्रह मंत्राले, या फिर राज के, ग्रह विवाग के, प्रमुक के अंदर, देखिए, डिरेक्टोरेट औफ प्रोजीक्यूशन, इस्टेट के अंदर काम करेंगे, राज के ग्रह विवाग के प्रमुक के अंदर, ये जो है, काम करते हैं, इनका इस्टैबलेश्मेंट, 25 एके अकॉर्डिंग, अमिड्मेंट 2005, ठीक, फूर्स में आया था, 2006 में, इससे इसको बनाया गया है, और ये जो है, क्या होंगे, ये सारे लोग, जो है, जितने भी अधिवक्ता होंगे, उनके कामकाज को देखते रहेंगे, तो हम सेशन को स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस नहीं करेंगे, बहुत सारे कोश्चन्स हैं, आज के लिए डिसकस करने के लिए, और आज हम डिसकस करेंगे, सम्मन्स से पहले तक के सारे प्रोवीजन, सेक्शन 60 तक के जो है, इंपोर्टेंट बातों को डिसकस करेंगे, कल जो है, 60 से आगे सम्मन्स का वारंट का, और फिर जो है, उसके हमारे अटेच्चमेंट के प्रोसीजर्स, प्लस हमारा जो सेक्शन 105 से लेकर है, 110 और हमारा जो मेंटिनेंस का पार्ट है, 125 से लेकर 128 और उसके बाद आपका, 154 से पहले तक के सारे इंपोर्टेंट चीजों को, हम डिसकस करने वाले हैं, क्लियर, स्टार्ट करते हैं, आज की क्लास को, लेक्शन नमबर 3 में मैंने आपको कहा था, कहां से कहां तक पढ़के आना है, आपको सेक्शन 125 तक पढ़के आना है, लेकिन हमारी जो लॉंग क्लास थी, संडे वाली वो नहीं हो पाई, किसी भी कारण वास, इसी वज़े से, आज जो है आपको हम कवर करने वाले हैं, सेक्शन 26 से लेकर, सेक्शन नमबर 60 तक के सारे important provision, अब यहां पर सबसे बड़ी बात ये हो जाती है, कि जो हमारा सेक्शन नमबर 41 से लेकर, सेक्शन नमबर 60 तक है, यह हमारे किसके arrest के provision है, जहां पर कुछ राइट्स तो पुलिस ओफीसर को दिये गए है कि कैसे एक पुलिस ओफीसर किसी भी बंदे को अरेस्ट कर सकता है दूसरी सबसे इंपोर्टेंट बात यह बताई गई है कि जब हम कोई पुलिस ओफीसर किसी को अरेस्ट करेगा तो जिस व्यक्ति को अरेस्ट क अब यहाँ पर एक important बात कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं और जो भी हमने CRPC 1973 की इस marathon class में पढ़ा है वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त करना चाते हैं तो आपको अपूर शर्मा official इस telegram group पर मुझसे connect करना है यहाँ पर आप मुझसे कोई भी जानकारी ले सकते हैं और CR PC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की हैं वो सारा content अपूर शर्मा official इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा और अपूर शर्मा 252 यह है मेरा Instagram account इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूं तो आप मैसे जितने भी लोग मुझसे connect हो कर अपना doubt या सवाल पूछना चाते हैं वो अपूर शर्मा official 25 अप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कीजेगा आपको मेरा group मिल जाएगा इस group में आपको daily basis पर जो है MCQ practices कराता हूं जो के जुडीशरी के और APO के perspective से बहुत जादा important है प्लस इसमें मैं आपको current affairs चाहें वो legal current affairs हूं या फिर आपके general current affairs हूं या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं चाहें तो freshers के लिए या फिर जो है आपके advocate जो के experience advocate वाली हैं उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती है तो आप मुझसे यहापर connect होकर आज का सारा content घटा कर सकते हैं अब एक important बात कि अगर आप study IQ judiciary के life foundation batch 7 को join करना चाते हैं जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी है और इसमें admission लेने की 9 October last date है तो यह हमारा comprehensive plan है जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी वो भी 12 महिने में यह पूरा batch live रहेगा और live classes में आप अपने teacherों से बात करके discussion करके अपने सारे doubts को solve कर सकते ह हैं अगर आप इस batch में admission लेना चाते हैं तो आपको APU का code यूज करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं admission लेने का क्या procedure होता है वो मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले आपको जो है Google पर जाना है और Google पर जाकर सर्च करना होगा study IQ judiciary जैसे ही आप Google पर जाकर आप सर्च क करेंगे study IQ judiciary को सर्च करेंगे हमारी original website पर जाएगा वहाँ पर आपको life foundation batch 7 का comprehensive plan देखने को मिलता है 40,000 का ये batch है इसको आप 24,999 में 24 मत की validity के साथ ले सकते हैं buy now के option पर जब आप जाते हैं तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के तीन अक्षर का एक promo code डालना होता है चाहें आप capital में डालें या small में डालें A, P और U मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे 24,999 में ये life foundation batch आपको provide किया जाएगा 24 मन्त की validity के साथ में इसके बाद buy now के option पर जाना होता है इतने सारे payments के option आते हैं जैसे ही आप जो है इन में ऐसे किसी भी माद्यम का payment करेंगे आपको life foundation batch 7 में admission मिल जाएगा और ऐसे ही study IQ के जो है हर मन्त में एक life foundation batch launch होता है अगर आप भविष्च में या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई भविष्च में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रहा हो तो आप जो है मुझसे मेरे tele telegram group पर या फिर instagram पर message करके इन batches की जानकारी ले सकते हैं हो सकता है कुछ बच्चे इस वीडियो को आज से 2 या 3 महीने बाद देखें तो उनके लिए भी study IQ के पास life foundation batch है जो बच्चे law colleges में हैं उनके लिए भी आपके जो है 2 या 3 साल के program बनाए गए हैं जिसमें आपको batch को join करेंगे तो आपको APU के code को लगाने से मतलब मेरे code को लगाने से ये batch 24,999 है 24 मत की validity के साथ मिलेगा पिलस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है that is called study IQ judiciary महापक ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा तो APU के code से 2-2 courses 2 साल की validity के लिए आपको मिल रहे हैं आज ही जाकर इसमे enroll करिए पहला question आज का section number 27 से बहुत ही important है हमारा section 27 जहां पर बताया गया है कि हम CRPC के respect में किस व्यक्ति को juvenile मानेंगे ठीक तो under section 27 of criminal procedure code 1973 the age of juvenile is 16 year, 18 year, 12 year or none of the above दंडप्रक्डिया सहेता की धारा 27 के अंतरगत किशोर की आयू कितनी है 16 वर्स, 18 वर्स या फिर 12 वर्स या फिर उपरुक्त मैंसे कोई नहीं चल्दी से बताइए देखे अगर मैं आपसे बात करूं किसके according अगर मैं आपसे बात करूं majority act के according जहां पर कोई भी इंसान को हम वयस्क कब बोलते हैं वयस्क मतलब उसको कब major मानते हैं तो majority act के according हम 18 ईयस जिस भी person की age हो जाती है जिस भी male या female की age हो जाती है तब हम क्या मानते है उसको major person treat करते हैं तो major person हम 18 साल के ज्यादा के लोगों को treat करते हैं और इसी के बाद हमें किसका vote देने का अधिकार मिलता अगर आप 18 साल से कम है तो इंडिया में आपको बोट नहीं देने का मौका मिलेगा और वोटिंग एज की अगर बात करें अगर आप चुनाब लड़ना चाते हैं तो क्या उसकी एज भी हमें सेम देखने को मिलती है इंडियन कॉंस्टिटूशन जब मैंने पढ़ाया था तो ये डिटेल प्रोवीजन आपको बताए थे जहां पर मैंने बताया था कि जब हम पंचायती राज का या फिर पंचायत और मुंस्टिपल का चुनाव लड़ना चाते हैं तो उसके लिए हमारी उम्र कितनी होनी चाहिए 21 वर्ष से जादा होनी चाहिए देखिए वोटिंग और पंचायत की वोटिंग एज कितनी हो गई 21 साल हो गई ठीक अगर हम बात करें कि हम अगर सांसद बनना चाते हैं ठीक लोग सवा में सांसद बनना चाते हैं तो सांसद के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए कम से कम कितनी उम्र का व्यक्ति जो है लोग सवा में सांसदी का से होने लग गई क्या कर रहे हो यार constitution को revise नहीं कर रहे हो गया revision करते रहना है ज़स दिन मेरी class नहीं होती कम से कम पिछला subject ही revise कर लिया करो या उनके mcqs लगा लिया करो तो याद आ जाएगा कि क्या-क्या पड़ा रखा है ठीक अगर हम बात करें किसकी सांसद बनने की अगर आप लोकसवा का चुनाब जीत कराते हो तो उसके लिए आपकी 25 साल की basic age criteria होती है अगर आपने 25 साल की age को नहीं crack किया है तो आप जो है सांसद लोकसवा का चुनाब नहीं लड़ सकते हैं लोकसवा का चुनाब हर एक 5 वर्स के अंतराल पर कराये जाता है जहां पर ये decide होता है कि कौन सी जो है पार्टी हमारे देश को आगे 5 साल के लिए गवन करने वाली है अगले लोकसवा के चुनाब हमारे 2024 में होने वाले है अगले वर्सी ये जो है चुनाब कितनी होती है राजसवा के लिए हमें जो है 30 साल का एज क्राइटेरिया जो है उसको पूरा करना होता है अगर आप 30 साल के हैं तो आपको राजसवा में चुनकर लाया जा सकता है अब इसके बाद दो सबसे ज़्यादा important ages होती है अगर मैं बात करूं सबसे पहले आपसे के प्राइम मिनिस्टर बनने की एज क्या है तो प्राइम मिनिस्टर बनने की एज हमारे constitution ऑफ इंडिया में कहीं पर नहीं दी गई है clear देखो यार याद करते जाना ये अब एक concept आगया है तो सब की एज बता दे रहा हूँ इसी question से जो है क्या इसी question से आपका CRPC भी कवर हो गया और constitution के ambit से जितने age के उपर जो है सवाल बनते थे वो भी यहाँ पर आपके क्या हो जाएंगे कवर हो जाएंगे clear तो सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं प्राइमिनिस्टर बनने की age क्या है तो प्राइमिनिस्टर बनने की कोई भी age नहीं है Constitution of India में लेकिन Constitution of India हमें बताता है कि अगर आपको Prime Minister of India बनना है तो आपकी eligibility criteria क्या होना चाहिए आप लोग सबा के election को लड़ने के लिए जो है पूरी तरीके से eligible है तो आपको क्या किया जा सकता है आपको प्रधानमंतरी का चुनाब लड़ने के लिए या फिर सांसदी का चुनाब लड़के क्योंकि प्रधानमंतरी का चुनाब कैसे होता है जो भी ruling party होती है तो ruling party decide करती है कि उनको उनका leader कौन होगा और जो रीडर होता है, उसी को जो है हम PM नॉमिनेट करते हैं, या फिर घोसेत करते हैं, clear, तो यह हो गई, अब आती है हमारे President of India की एज, ठीक, President of India की एज के रिस्पेक्ट में बताईए, कितनी एज बताई गई है, जल्दी से, राष्टपती बनने की कितनी उम्र होती है, हमारे संविधान में कितनी उम्र बताई गई है, देखो, राष्टपती, President of India की जब भी हम बात करते हैं, तो at least 35 साल की एज आपकी होनी चाहिए, और अगर आप 35 साल के हो चुके हैं, तो राष्टपती आपको बनाया जा सकता है, तो यही Indian Constitution के respect में जितनी भी ages हैं, यहां से आपके कम से कम 7-8 questions JLO के बनते हैं, अगर ये चीजें आपने नहीं लिख रखी हैं, और Constitution की class नहीं कर रखी है, तो आपको समझ नहीं आएगी, majority सही जवाब दे रही है, लेकिन फिर भी अब भी जो है गलत आंसर कु Section 27 के सामने ही, जहां पर जगे दे रखी होगी, साइडों में, वहां पर सबकी age लिख दीजिए, और ये सारी चीजें बहुत ज़्यादा important है JLO के perspective से, अगर हम Section 27 of CRPC की बात करें, तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा, कि आप जो Section 20 में juvenile की age बताई गई है, वो कितनी ब jurisdiction in case of juvenile ठीक, यह इसकी main heading है, याद रखिएगा, heading से भी JLO में आपका question आ सकता है, क्योंकि important section है, any offense not punishable with death or imprisonment for a life committed by any person who is at the date when he appears or is brought before the court is under the age of 16 year, may be tried by a court of Chief Judicial Magistrate or the special court in power under the Children's Act 1960 or any other law for the time being enforced, providing for the treatment, training and the rehabilitation of the youthful offender, अब देखो Section 27 को यहां पर बहुत critically समझना होगा, क्योंकि Section 27 में बहुत सारी बाते बता जी गई है, इसी section से जो है, कम से कम आपके 5 question और बन जाएंगे, अब समझना कैसे है, सबसे पहले इस चीज़ पर आ जाओ, देखो, बात किसकी कर रहा है, जब कोई भी व्यक्ति, ठीक है, किसी भी कोट के सामने पेस किया जाएगा, उस समय जो है, क्या है, वो जो बिनाइल है, जो बिनाइल का मतलब ऐसा व्यक्ति, जिसकी साल, 16 साल से कम की उम्र है, उसको हम जो बिनाइल मालेंगे, CRPC के respect में, clear, तो यहां पर आपको तीन प व्यक्ति है, वो क्या है, जिसको ना तो death penalty दी जानी है, क्या, ना तो उसको death penalty दी जानी है, और ना ही उसके उपर life imprisonment को commit करने का कोई भी offense charge किया गया है, और ऐसा व्यक्ति, जब किसमें लाया जाता है, जब हमारे किसके सामने लाया जाता है, जब किसी भी court के सामने लाया ठीक और उसकी उम्र कितनी है उसकी उम्र अगर 16 साल से कम है तो उसको उसका ट्राइल किसके सामने Chief Judicial Magistrate के सामने चलाया जाएगा ये तो CRPC ने बता दिया ठीक अगर 16 साल से कम का यह वा है और उसकी उम्र कितनी है उसकी उम्र कितनी है उसकी उम्र 16 साल से कम है लेकर आया गय कोट में तो यहां पर वो जो है CGM के सामने ट्राइल चलेगा यह कोशन बहुत ज्यादा important है प्रलिम्स के perspective से अब हिंदी वाले तो देख नहीं रहा हिंदी वाला नहीं देख रहा चलो English वालों की साइड आ जाता हूं ठीक है अब हिंदी वालों को देख रहा है ठीक तो यहां तक हमने पढ़ लिया कि 16 साल से कोई भी व्यक्ति जिसकी death penalty या फिर life imprisonment नहीं दी जानी वो अगर कोट के सामने appear होता है तो उसका CGM ट्राइल करेंगे अब दूसरी बात क्या लिखी है और by any court especially empowered under the children's act 1960 या फिर ऐसा कोई भी court CRPC के according जहां पर एक व्यक्ति को जो है children's act 1960 के तहट किसी भी magistrate को especially try करने के लिए या फिर उसका mechanism provide किया गया है कि वो इस बच्चे के trial चला सकते हैं इन इन प्रकार के बच्चों ने अगर crime किया है तो trial चला सकते हैं तो वो करेंगे या फिर ऐसे सारे लोग यहां पर देख हमारा जो children's act 1960 है याद रखिएगा तीनों ही options लिख दिये जाएंगे और all of the above answer सही होगा और तीसरा क्या बता रहा है और any other law for the time being in force providing for the treatment training and the rehabilitation of the youthful offender यहां पर अब देखो दो और act नए add हो गया हमारा juvenile justice act का क्या motive है कि अगर किसी भी juvenile ने crime किया है तो हम उसको punishment ना देकर उ को training देकर दुबारा से जल्दी जैसे जल्दी उसको ठीक करने के बाद society में जाने का मौका देंगे clear तो यहां पर juvenile justice की बात हो गई और एक आपकी probation of offender act की बात हो गई ठीक तो यह चार laws हैं जो हमारे section 27 से relate करते हैं क्योंकि probation of offender act में भी आपका किसी भी व्यक्ति को जो है क या rehab करने का system बताया गया है clear तो अगर आपसे section 27 के उपर यह question पूछ लिया जाता है कि 27 CRPC में अगर बच्चे का trial किया जाना है तो cgm के सामने चलेगा या फिर हमारा जो है children's act के सामने चलेगा या children's act के तहट जो भी code बनाए गए हैं उसके सामने तीसरा अगर आप juvenile justice act प और आपको पांचवा option मिल सकता है all of the above या फिर तीसरे के बाद चोथा option मिल सकता है all of the above तो बच्चे क्या करेंगे अब यहाँ पर हम सब लोगों से गलती क्या होगी बच्चों से नहीं हम सब लोगों से यह गलती होगी क्योंकि यहाँ पर cgm तक पढ़के चले गए इतना ही हमारे exam prospective से काफी है इस तरीके से bear act नहीं पढ़े जाते हैं interpretate करके हमेशा CRPC के bear act को हम पढ़ते हैं और यहाँ पर आपको जो यह तीन words लिखे हुए हैं ठीक treatment, training and revelation of youthful offender तो यहाँ पर आपको क्या देखना है यहाँ पर इन तीन words में आपके दो नए act बताए गए हैं तो उन दो act का भी नाम यहाँ पर incorporate करके रख लेना है और अपने bear act में फटाफट लिख लो कि यह तीनो तीनो ही चीज़े हमारे juvenile justice act में हैं और probation of offender act में हैं clear हुआ के मैंने सारी चीज़ें समझा दी है clear clear हुआ हो तो हा ना नहीं सर नहीं पता नहीं समझ में आया दुबारा समझा दीजिए या फिर समझ में आ गया है सर समझ में आ गया अगले question पर चल सकते हैं clear इसका मतलब thumbs up कर दिया करो यार like कर दो session को इतने सारे लोग live है अभी तक को बोली नहीं रहा है बस answer दे दिया हमारी responsibility घतम सर अपना बता रहे है हम तो अगले question का इंतजार कर रहे हैं ऐसा है क्या ऐसा कर रहे हो क्या जो भी आपके telegram बगेरा group हैं वहाँ पर डाल दो session दो दिन बाद class हो रही है तो बच्चों को लग रहा होगा कि साइट discontinue कर दिया या class नहीं ले रहे है clear class होने लगी है 70 आ गए है अब 100 डेली आते है 40 बच्ची अब भी गायव है session को like कर दो जो लोग आज पहली बार आए हैं उनको बदा भी दो कि कितने कितने वजे classes होती है clear moving ahead next question पर आजाओ फटाफट से as provided under section 29 of criminal procedure a metropolitan magistrate has power to pass a sentence जैसा कि CRPC की धारा 29 के अंतरगत प्रावधानिक है कि CRPC एक metropolitan magistrate के पास सजा का पारिद करने की सकती है option a authorized by law accept a sentence of death option b imprisonment for life or of imprisonment exceeding seven year option c imprisonment for a term not exceeding three year imprisonment for a term not exceeding one year बताइए फटाफट से रादे रादे वैबब जी फटाफट से इसका answer करें हिंदी वालों को I hope दिख रहा होगा अब तो मैं बिल्कुल ही side में खड़ा हुआ हूँ अगर कल की class नहीं देखी ती इससे पहली वाली CRPC की second class तो इसका answer सबका गलत आ आने वाला है clear बताइए वेरी नाइस मेगा बहुत सुंदर बहुत सुंदर साथ साल तक की इंप्रिजमेंट देदेगा कल की class देखी नहीं थी एक chart बना के समझाया था कौन सा magistrate कितने तक का case सुन सकता है कितनी fine लगा सकता है उस chart को अगर किसी ने बना लिया होता अपनी copy पर तो इस question का answer गलत होता नहीं और मैंने 29, 27, 28, 29, 30 एक chart से ही आपको समझा दिये थे ये question इसी लिए डाला है कि आपने उसको कितनी seriously लिया आपने बनाया या नहीं नहीं बनाया किसी ने अब गलत करने में लगे हुएं section 29 के according जितने भी metropolitan magistrate होते हैं वो equivalent होते हैं किसके जो हमारा judicial magistrate, judicial magistrate first class है, JMFC है, ठीक, judicial magistrate first class, इसके equivalent माना जाएगा किसको metropolitan magistrate को और ये जो है क्या होंगी, इन दोनों के पास same power होंगी, इतनी सी बात समझाई थी, समझ मैं क्यों नहीं आई, same power होंगी तो judicial magistrate first class क्या कर सकते हैं, तीन साल तक की आपको punishment दे सकते हैं, और 10,000 रुपे तक का आपके उपर जर्वाना लगा सकते हैं, तो judicial magistrate के equivalent same power जब metropolitan magistrate को है, तो metropolitan magistrate क्या कर पाएगा, इतना ही जो है, कर पाएगा, तो इसका option number B कहां से सही answer हो जाएगा, imprisonment for a term not exceeding three years is the correct answer, तीन वर्ष से अधिक की अवदी के लिए कारावास नहीं दिया जा सकता, किसके द्वारा, metropolitan magistrate के द्वारा, तो option number C is the correct answer of this question, clear, यार एक चार्ट बनवाया था, वो चार्ट सब ने बना लिया, किसी को उसमें कोई confusion रह गया था क्या, उसी से आपके कम से कम CRPC के 15 से 20 question बनते हैं, गुमा फिरा कर, किसी को उसमें कोई confusion है, तो दुबारा समझा दू, चालो, आगे चलते हैं, next question पर, बना लिया था न, बना लिया था तो फिर गलत कैसे हुआ है, चालो, वो बहुत important है, उससे बहुत, मतलब यह 5 section है, बार-बर कभी CGM की पूछ लेगा, कभी JMFC की पूछ लेगा, कभी Metropolitan Magistrate की, कभी Chief Metropolitan Magistrate की, कभी Session Judge की, Additional Session Judge की पूछेगा, तो CGM की सहसं Judge की बराबर है, Assistant की पूछेगा, तो 10 साल तक की है, ठीक, JMFC first class की भी पूछता है, second class की भी पूछता है, तो यह सारी सबसे ज़्यादा important चीज़ें हैं, clear, चलो, आगे चलते हैं, next question पर आईए, काराबास की सजादी जा सकती है, एक वर्स, 3 महीने, 9 महीने, या फिर 6, यह question calculation based है, और ऐसे question आपके हमेशा पूछे जाते हैं, जहाँ पर आपको calculation के basis पर क्या होता है, calculation के basis पर answer देना होता है, अगर ऐसा कोई भी व्यक्ति है, जिसके उपर क्या किया गया है, जिसके उपर fine भी लगाया गया है, जुर्माना भी लगाया गया है, और उसको काराबास भी दिया गया है, मतलब जेल में भी भेजा गया है, तो उसने अपनी जेल की सजा काट ली, जेल की सजा काटने के बाद उसके उपर कितना fine लगा था, और उस fine को वो pay करने में पूरी तरीके से क्य होता है असमर्थ होता है या फिर fail हो जाता है तो इस case में हम जो है उसके उपर कितना fine impose कर सकते हैं ये बात हमसे यहाँ पर क्या की गई है पूछी गई है बताईए जल्दी से जल्दी से बताएं वन फोर्थ ऑफ दी वन फोर्थ ऑफ दी टोटल पनिश्मेंट देते हैं अब इसका calculation कैसे होगा सबसे पहले सबसे पहले क्या होगा सबसे पहले आपको जो है वन फोर्थ टोटल पनिश्मेंट पता हो जिस भी व्यक्ति के उपर fine plus offense हुआ है तो यहाँ पर बताया है कि judicial magistrate साव ने क्या किया कनविक्ट किया है जुडिशल मजिस्टेट साव ने कनविक्ट किया है किसके लिए one year of imprisonment और एक हजार रुपे का जुर्माना लगाया है तो एक हजार से calculation नहीं होगा यहाँ पर किसका होगा यहाँ पर आपको देखना है कि theft की punishment कितनी है theft की punishment है 3 years total maximum punishment 3 years है चोरी की और 3 years में कितने मंद्च होते हैं into 12 कर लो तो बाराती 36 महीने हो गए और 36 महीने पर अगर हम क्या करेंगे एक बटे 4 कर देंगे क्योंकि section 65 of CRPC में clearly लिखा गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति कारावास के 7-7 fine को देने में असमर्थ है तो उसको जो है जो total imprisonment है हमारे Indian Penal Code के according उसके एक बटे 4 जो है क्या दी जाएगी 1-4 जो है punishment provide की जाएगी तो 36 मंत को अगर हम 1 upon 4 कर दें तो यहाँ पर कितना आएगा 9 months आएगा क्योंकि 9-4 जा कितना होता है 9-4 जा 36 मतलब आपके 36 महीने हो गए तो यहाँ पर अगर 1000 रुपे का fine हो चाहे वो 100 रुपे का fine हो चाहे वो 5000 का fine हो अगर वो fine करने में fine देने में fail हो जाता है तो उसको 3 साल की punishment दी जानी थी लेकिन punishment उसको 1 बटे 4 और बढ़ा दी जाएगी जब उसकी यह punishment खत्म हो जाएगी और उसने fine पे नहीं किया है तब तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर आपका इसका answer आजाएगा 9 month 9 महीने तक इसका कारावास और बढ़ा दिया जाएगा clear तो यह बात ध्यान रखने की है कि 1 बटे 4 हम जो है CRPC के section 65 के तहट जो है करते है calculation लेकिन जो भी हमारे offense की maximum punishment होगी जादा से जादा punishment होगी उस पर 1 calculation करके बता दी है I hope अब calculation clear हो गई होगी लेकिन आप इसका सही answer जब ही निकाल सकते हैं जब आपको किसी भी offense के बारे में दिया गया है और उसकी maximum imprisonment पता है तब ही जो है correct answer आएगा clear क्या नहीं clear हुआ प्रदीप कुमार जी बताइए फटा फट से क्या चीज आपको इसमें clear नहीं हुई है एक बार और समझा देता हूँ समझने की कोशिश करो magistrate साब ने क्या किया magistrate साब ने Mr. X है इनके उपर चोरी का क्या लगा चोरी का आरोप लगा चोरी का आरोप लगने के बाद मजिस्टेट साब ने decide किया कि यहां पर क्या करना था कि इन भाई साब को एक साल की तो सजा द दिया जाएगा ठीक चोरी छोटी मूटी थी ज्यादा सीवियर चोरी नहीं थी तो यहां पर इतनी इनको सजा दी गई अब इनको जेल भेज दिया गया जेल में इनने एक साल तो काट लिया क्या किया एक साल का समय निकाल दिया मतलब बारा महीने का कि मुझे भाई रहा करो 12 महीने बाद जब रहा करने के लिए इनों ने कहा तो भाई जेलर साब ने देखा कि यहाँ पर इनके उपर 500 रपे का fine और है और fine नहीं दिया तो जेलर साब ने court को क्या किया magistrate साब को inform कर दिया अब magistrate साब ने कहा हाँ साब 500 रपे का fine तो लगाया था हमने judgment में अभी तक अगर इनर नहीं नहीं दिया है तो क्या किया जाएगा section 65 CRPC को देखा जाएगा और section 65 CRPC आपको क्या बता रहा है section 65 CRPC बता रहा है कि किसी भी व्यक्ति जो fine को pay करने के लिए fail हो गया है ठीक चाहे fine का amount कितना भी हो 50 उर्पे भी होगा तब भी ये principle लगेगा 5000 होगा तब भी लगेगा 5000 होगा तब भी लगेगा ठीक तो fine नहीं दे पाने के कारण इनको जो हमारे theft की punishment है theft की punishment, चोरी की punishment CRPC में हमको provide की गई है 3 साल तो 3 साल में 3 साल की जो है 1 बटे 4 और इसकी punishment को बढ़ा दिया जाएगा अब 3 साल का अगर हम month में calculation करें तो 12-36, एक साल में कितने महीने होते हैं बिटा, 12 महीने होते हैं 3 से गुड़ा करेंगे 36 month निकल कर आता है और 36 month का section 65 के according एक बटे 4 करना है इतना आता है, अगर नहीं आता 4 की table तो 2 से कर लो 2, 2 जा 4 और ये हो गया 18 ठीक, और यहां पर 2 बन जा और 2, 9 जा clear, तो यहां पर कितने month निकल कर आ गए, कि 9 महीने की और imprisonment क्या कर दी जाएगी बढ़ा दी जाएगी किसकी Mr. X की, clear, अब आ गया समझ में ठीक है, अब आ गया होगा, इससे easy language में कोई नहीं समझाएगा, अब यह 36 मन्त, 9 मन्त निकले कैसे हैं, इसके लिए जो maximum punishment होती है, किसकी maximum punishment होती है, हमारे किसी भी offense की, ठीक है उसकी 1 4 दी जाती है ना कि जो judgment में दी गई है उसकी 1 4 अब तो आ गया होगा, चलो आगले question पर आ जाओ, which one of the following section of CRPC provides public to give the information of certain offenses to the police officer निमलिके में से CRPC की कौन सी धारा जनता को कुछ अपरादों की जानकारी पुलिस अधिकारियों को देने की सुविदा प्रदान करता है धारा 38 38, धारा 40, धारा 49 या फिर उपरुक्त सभी, section 38, section 40, section 39 या फिर all of the above अब देखिए section 39 responsibility डालता है किस पर all persons पर, कि जितने भी persons हैं अगर उनको कोई भी ऐसी information मिलती है जहाँ पर उनको वो information किसको police officer तक पहुचानी चाहिए ठीक तो उनके उपर ये foundation है कि वो उस information को police officer तक पहुचाएंगे ये बात जो है किसमें लिखी गई है section 39 of criminal procedure code 1973 में लिखी गई है, बहतरीन, बहतरीन सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, ठीक very nice, चलिए, option C जो है इसका सही जवाब है, पूछ लिया जाता है public to give information of certain offense लेकिन इतनी heading ही important है इसमें एक offense की list दी गई है, उसको एक बार go through कर लेना, list को पढ़ना मत भूलना, ठीक, list को पढ़ लेना कि कौन कौन से offenses में जो है, public को अगर जानकारी हो जाती है, police से पहले किसी भी चीज़ की, तो public को वो information, police officer को देनी है, किसको police officer को देनी है, ये चीज़ आपको यहाँ पर क्यागना है, decide करना है, offense की जो list है, section 39 में उसको एक बार read out कर ले carefully, clear, वैसे अंदर से पूछा नहीं जाता, उपर से ही ये question पूछ लिया जाता है, which section of the code of criminal procedure, authorize a private person to arrest any person committing cognizable offense, दंड प्रक्रिया सहता का कौन सी धारा, एक निजी व्यक्ति को संगे अपराद करने वाले किसी भी व्यक्ति को गिरफतार करने के लिए अधिकरित करती है, section 44 section 42, section 43 या फिर section 45 जल्दी से सारे answer, सारे बच्चे answer करो हिंदी वाले भी अच्छे से पढ़ लो सारे के सारे लोगों का बिल्कुल सही जवाब चाहिए, इस पर बहुत ही important question है, और इससे related 2-3 question और बनते हैं, उनको भी मैं अभी आपके सामने रखता हूँ और हम सारी चीज़ें discuss करते हैं, clear देखो, एक question मैंसे एक section मैंसे कितने हमारे prelims के question बनाए जा सकते हैं, उसी technique पर हम जो है क्या कर रहे हैं, उसी technique पर हम जो है इन classes को कर रहे हैं, और ये classes आपको जो पढ़ने की बोरियत होती है या जो where act को read करने की consistency चाहिए होती है, और बहुत सारे लोगों में नहीं होती, ठीक, तो इसी बज़े से हम जो है क्या करेंगे, इसी बज़े से हम जो है question के format में एक question पर जितने question बन सकते हैं, उनको पढ़ते हैं और इससे हमारी पढ़ाई बहुत अच्छे से और easy हो जाती है, क्योंकि हमें MCQ से ही जो है paper निकालना है, MCQ format पर ही चारो paper होंगे problems के, और आप इसी तरीके से qualify कर सकते हैं, ठीक तो section 43 है, जो कि क्या बात करता है, कि private persons को क्या है, private persons को right है, कि वो क्या कर सकते हैं private person जो है, arrest कर सकते हैं, किसी भी other individual को, जिसने कोई भी कौन सा cognizable offense कमिट किया है, अब cognizable offenses कौन कौन से होंगे, ठीक CRPC का schedule one खोलना, और schedule one में, जो आपका column है, उस में, उन columns में से आपको देखना होगा कौन से offenses कौनिजिबल हैं, और कौन से non cognizable offenses हैं, that is clear, तो ये सारी चीज़े आप से पूछ लिए जाते हैं clear ठीक, तेखो, अब यहां पर main important चीज़ क्या है, main important चीज़े है कि private individual किसी भी other individual को क्या कर सकते हैं, arrest कर सकते हैं, as per section 43 of CRPC, जब private individual के सामने किसी भी other individual ने cognizable offense किया है, तब ये arrest किये जाएंगे, एक बार read कर लेते हैं, इसका clause 1 बहुत ज़्यादा important है, section 43 clause A, any private person may arrest or cause to be arrest any person who in his presence commits a non-vailable and cognizable offense, देखो, यहां पर इस word को अपने where act में highlight कर लो, ठीक, highlight करो इसको फटा-फट से, most important यहीं से question चिपकता है, यहीं से एकदम लड़ू की तरह question मिलता है, कि अगर हम section 43 A की बात करें, CRPC के according, तो यहां पर private individual के सामने कौन सा offense commit हुआ है, जहां पर वो किसी भी व्यक्ति को arrest कर सकता है, तो या तो आपसे यह पूछ लिया जाएगा कि non-vailable offense है, या फिर cognizable offense है, या फिर अलग-अलग पूछ लिया जाएगा, किसी ने भी जो है offense किया है, ठीक, तो वो उस व्यक्ति को arrest कर सकता है, अब आगे चलिए, और any proclaimed offender, ठीक, अब देखो, यहां पर दूसरा बात जोने सुरू हो गई है, देखो, एक तो यह पढ़ा दिया, पहला question यहां से बन गया, दूसरा, या फिर कोई दूसरा हो, जो हमारा proclaimed offender हो, proclaimed offender का concept, आज नहीं समझ में आएगा, कि proclaimed offender होते कौन है, कल की class, जब हम warrant summons पढ़ रहे होंगे, attachment पढ़ रहे होंगे, तब मैं आपको proclaimed offender का concept समझाऊँगा, तो याद कर लो, कि proclaimed offender अगर कोई है, तो उसको भी क्या कर लिया जाएगा, उसको भी जो है, private individual arrest कर सकता है, clear and without unnecessary delay, shall make over or cause to be made over any person so arrested to the police officer or in the absence of police officer take such person or cause to be taken custody to the nearest police station, मतलब क्या हुआ कि या तो ऐसा व्यक्ति जिसने कोई भी non-bailable या cognizable offense किया है, या फिर proclaimed offender हो, जैसे ही कोई भी private individual उसको arrest करेगा, जिसके सामने उसने ये offense commit किये हैं, तो वो जो है arrest करने के बाद किसके पास ले जाएगा arrest करने के बाद, तुरंत से ही police officer के उसको हवाले कर देगा अगर police officer वहाँ पर नहीं है तो जो भी nearest थाना होगा आपके पास वहाँ पर इस व्यक्ति को जाकर hand over करना होगा, आप इसको अपने घर पर बंदी बना कर नहीं रख सकते हो, clear? तो यहाँ पर यह specific बात बताई है कि अगर police officer आसपास है तो उसको देदो, अगर नहीं है तो nearest police station में फटाफट से arrest करने के बाद आपको उसको ले जाना होगा, clear? चलो, आगे चलते हैं next question पर आईए which one of the following is incorrect? यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि इन में से निम लिखित में से गलत कौन है, निम लिखित में से कौन सा गलत है, option A magistrate can arrest person, a private person can arrest a person, a police officer can arrest a person, यहाँ पर ये चीज़ें पूछी गई है और चोथा है, none of the above magistrate वियक्ती को गिरफतार कर सकता है, एक निजी वियक्ती किसी वियक्ती को गिरफतार कर सकता है एक police अधिकारी किसी वियक्ती को गिरफतार कर सकता है, उपरुक्त में से कोई अब यहाँ पर यह नहीं बताना मुझे कि इसका जो आंसर है वो D है यह बताना है कि यह तीनों जो है किसकिस section में बताए गए हैं CRPC में magistrate को भी अधिकार है कि वो किसी भी private individual को arrest कर ले या फिर किसी भी offender को arrest कर ले दूसरा किसी private person को अधिकार है 43 में हमने पढ़ लिया तीसरा पुलिस officer के पास तो 41 में अधिकार होता ही है कि वो जो है arrest कर सकते हैं किसी भी व्यक्ति को ठीक तो यह तीनों ही अधिकार हैं लेकिन यह किसकिस section में दिये गए हैं सबसे पहले बताए मजिस्ट्रेट के अन अरेस्टा परसं section नंबर मजिस्ट्रेट के अरेस्टा परसं section नंबर पूछा जाएगा very good बैतरीन सब ने पढ़के रखा है जल्दी से बता दो मजिस्ट्रेट कव अरेस्ट कर सकता है किस जो है आपके section में यह बात आपको बताई गई है very good 44 में private individual किसमें अरेस्ट करेगा अभी पढ़ चुके हैं 43 में और police officer किसमें अरेस्ट करेगा 41 में clear तो यह चीज़े हमको बताई गई है 41 and 42 में भी उसको rights दिये गए है clear तो यह तीनों ही option बिल्कुल सही है और यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि none of the above is the correct answer of this question यह question बनता नहीं था इन sectionों को याद करने के लिए तीन question बनाने पड़ते और तीनों को ही एक ही में incorporate करके आपका बना दिया है clear चलो आगे चलते हैं next question पर आजाओ फटाफट से no member of the armed forces of the union shall be arrested for anything done in the discharge of his official duties except after attaining the consent of option A the defense minister, option B the finance minister, option C the consent state government, option B the central government ठीक हिंदी वाले पड़े संग के ससस्ट बलों के किसी भी सदस्य को उसकी सहमती प्राप्त करने के अलावा अपने अधिकारे करतवियों के निर्भान के लिए किसी भी कार के लिए गिरफतार नहीं किया जा सकता ठीक किस की permission लिए बिना रक्षा मंतरी की वित्य मंतरी की सं सरकार की प्लीस सेक्षन नंबर जरूर बताया करें अगर आपको याद हो इसके सेक्षन नंबर याद हो तो बताते जाएंगे और सेक्षन बेस्ट पूछे जाएंगे section number 45 है और section 45 में बताया गया है कि अगर कोई भी police officer कोई भी हमारा armed forces से related member है armed forces से related member है armed forces जो भी हमारे central की forces है उस से related कोई भी अधिकारी या फिर कोई भी सिपाई है और वो official duty में कोई भी act कर रहा है या फिर उसको arrest किया जाना है तो आप जो है police उसको कभी directly arrest नहीं कर सकती जब तक कि वो prior approval नहीं ले लेती है central government का it is provided under section 45 of CRPC ठीक तो यह important question है हमारे JLO के perspective से moving ahead पढ़ लेते हैं एक बार क्या कह रहा है यहाँ पर section 45 notwithstanding anything contained in section 41 to 44 both inclusive ठीक no member of the armed forces of the union shall be arrested for anything done or purported to be done by him in the discharge of official duty except after obtaining the consent of the central government ठीक तो यहाँ पर बताया गया कि चाहें 41 और 44 मतलब 41 से लेकर 44 तक जो भी बातें किसी भी person को arrest करने के लिए बताई गई हैं जिन भी person को उनको arrest करने का अधिकार दिया गया है वो सारी बातें section 45 पर applicable नहीं होंगी इसका मतलब अगर कोई भी union forces का बंदा को arrest किया जाना है तो वो जो है without the prior permission of central government उसको arrest नहीं किया जा सकता है clear हूई इतनी बात तो option कौन सा option D इसका जो है क्या हो जाएगा बेटा बिलकुल सही जवाब हो जाएगा मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ पहले फिर चलेंगे आगे अगले question पर तब चलूँगा पहले बताओ मज़ा रहा है कि नहीं आ रहा है important question है हाँ ना का कोई reply आएगा आप लोगों का net ही खतम हो गया मेरा तो हब net का recharge कर लो बेटा आ रहा है मज़ा आना चीए पढ़ने में दो दिन बात class ले रहा है उसी जोस से उसी उमंग से और उसी मस्ती के साथ class को करेंगे पूरा रट जाएगा मतलब कहते हैं ना कि जब भी question करने बैठोगे MCQ करने बैठोगे और इन MCQ उसको जब solve कर रहे होगे तो एक अवाज कान में गुजेगी कि इसका option D है उसका justification दिमाग में घुमेगा जो भी reasoning में बता रहा हूँ कि इसका ये answer है और इस बज़े से इस question का answer D है इस तरीके से आपको पूरा CRPC उंगलियों पे करा दूँगा टिप्स पे करा दूँगा जैसे Constitution of India 12 घंटे में करा दिया था clear CRPC subject यह ऐसा है CRPC नहीं जब CPC कराऊंगा ना तो इसी तरीके से पढ़ाऊंगा इससे पहले इंटरस्टिंग बनाया जाता है और जो इंटरस्टिंग है उनको और जादा कैसे आपको easy language में समझाया जाए यही जो है क्या है यही मेरी एक quality है और इसी वज़े से आप इतने सारे लोग मेरे साथ daily जुड़ते हैं और हम सारी चीज़ों को यह जो है पूरी तरीके से complete करने की कोशिश कर रहे है चलो thank you so much चलिए अब चलते हैं next question पर CPC से डर लगता है आरे डर किस बात का यार CPC तो CRPC से बहुत ज़्यादा easy है पढ़ना क्या है सिर्फ section पढ़ने है 150 के लगग section है 50 order पढ़ने है section के relation में ही हमारे order दिये गए है section में जैसे IPC में या फिर हमारे CRPC के second clause में जो भी definitions है वो दे दिये है उन definitions को आगे कैसे procedure में लाया जाए वो बता दिया है अब CPC में क्या किया है CPC में हर एक concept को define कर दिया गया है sections में और उनका क्या procedure होगा वो आपके orders में बता दिया गया है क्या क्या चीजे होंगी कैसे follow कराये जाएगा कैसे कैसे parties को भेजी जाएगा बिल्कुल भी boring नहीं है CPC पर पहुँचो तो सही CPC पर पहुँचो तो सही previous year paper लगाते जाओ constitution की classes 12 classes अगर देख लिए previous year paper लगाओ ज़्यादा से ज़्यादा solve करो ज़्यादा से ज़्यादा mcq solve करो कोई भी book ले लो jlo की previous year paper ले लो सब कुछ जब CPC पढ़ाएंगे तो इससे भी ज़्यादा interesting तरीके से पढ़ाएंगे चलो आगे चलते हैं next question पर time waste नहीं कर रहे ठीक थोड़ा सा बहुत ज़्यादा question लगातार हो गए थे तो मैंने सुचा 2 minute बात कर ली जाए अब आपको करना क्या है अब आपको फटा-फट से session को share करना है और like करना है आपको कैसे एक sections के एक question के basis पर ही पूरे concept को समझा दिया जाए यहाँ पर आज हम 41 से लेकर 60 के सारे questions करने वाले है इससे related आप पूरे sections को याद कर लोगे चलिए आगे चलते हैं next question पर CPC की tension मतलो यार बिलकुल tension मतलो करा देंगे पुरा next question no woman shall be arrested after sunset or before sunrise as added in section 46 clause 4 of CRPC by the amendment 2005 however, she can be arrested in exceptional circumstances with the prior permission of district magistrate, SDM, judicial magistrate first class judicial magistrate second class जैसे के CRPC की धारा 46.4 को जोडा गया है कि किसी भी महला को सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय से पहले गिरफतार नहीं किया जा सकता CRPC 2005 के संसुदन द्वारा हाला कि उसे पूर्व अनुमती से असाधारन परिस्तितियों में गिरफतार किया जा सकता है option A जिला अधिकारी option B SDM option C judicial magistrate first class प्रथम सेड़ी नयाएक magistrate option D दुतिय सेड़ी नयाएक magistrate section 46 rights है किसका? women's का क्या बताया गया है कि अगर ऐसी situation है जहाँ पर किसी भी महला को arrest करने पुलिस जाती है तो वो sunset के बाद में और सूरे उद्वे से पहले मतलब रात्री के समय जब अनेरा हो जाएगा सूरज छिप जाएगा उसके बाद में और अगले दिन सूरज निकलने से पहले उसको arrest नहीं कर सकते ठीक लेकिन अगर situation ऐसी है कैसी अब देखो dangerous situation कौन सी होगी यहाँ पर ऐसी situation है कि वो महला dangerous हो गई है society के लिए और उसको arrest ही किया जाना है तो रात्र में भी arrest करने के लिए उसका प्रावधान बनाये गया है कि आपको judicial magistrate first class मतलब नियायक magistrate प्रसम CD से क्या लेनी होगी nearest नियायक magistrate से क्या लेनी होगी permission लेनी होगी तब जाकर हम उसको क्या कर सकते है arrest कर सकते है और यह जो है हमारा fourth clause 46 clause 2005 के amendment से आया था question में directly incorporate कर दिया है और यह amendment force में आया था कब 26 2023 को याद रखना 2005 का यह amendment 2009 का और 2013 का जो amendment है वो आपका बहुत ज़्यादा important है और इनकी enforcement date भी बहुत ज़्यादा important है हुए एक-एक साल पहले है लेकिन force में एक-एक साल बाद आये है तो यह data आप से लगातार पूछी जाती है अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है कि यह तो हमारा एक static provision बना दिया गया कि रात को किसी भी महला को arrest नहीं करेंगे और यह भी provision है कि अगर महला को arrest किया जाना है तो दिन में किया जाएगा और महला पूलिस के द्वारा ही किया जाएगा लेकिन अगर क्या इस provision को violate किया जा सकता है देखिए general condition में जहाँ पर हम citizens को लेकर respected citizens को लेकर बात करते हैं तो पूलिस के पास कोई भी अधिकार नहीं है कि वो जो है रात में जाकर किसी भी महला को मतलब arrest करके ले आए क्योंकि 46 clause 4 ने पूलिस के उपर ये restriction लगा दी है लेकिन एकार situation exception है जहाँ पर judicial magistrate first class की permission ना लेते हुए हम उसको arrest कर सकते हैं suppose करिए एक महला आतंकवादी है आतंकवादी महला किसी भी public place पर चाहे वो bus stop हो ठीक bus stop हो या फिर railway station हो या फिर कोई भी public place हो ठीक रात को 8 बजए ये madam train से उतरती है एके 47 एके 47 निकालती है और अंदा धुंद जो है public के उपर firing शुरू कर देती है तो अब रात के 8 बज़ रहे हैं सूरज जो है क्या sunset हो चुका है sunset हो जाने के बाद में अब इन महला को अगर इन madam को जो हमारे terrorist है और जो नोंने 47 से firing शुरू कर दी है तो क्या इसका सुबह होने तक पुलिस वाले आरपीएफ वाले वहाँ पर हैं दूसरे अगर पुलिस कर्मी वहाँ पर हैं वह madam को देख रहे हैं क्योंकि arrest नहीं कर सकते अभी क्योंकि 8 बजे इनौने firing शुरू की है तो क्या सुबह 5 बजे या 6 बजे जब तक सु arrest होता है तब तक क्या इस madam को firing करने की पूरी आजादी दी जाएगी या 47 से ये सब को पिलते हुए चले जाएगे इस situation का answer आप मुझे दीजिएगा और जितने भी telegram पर connected बच्चे हैं इस problem को आज discuss करेंगे इसके बाद में मैं आपको जो है क्या कल इसका answer बताऊँगा ये एक interview में पूछा गया था शायद बिहार जुडीश्री का interview था बिहार जुडीश्री के interview में ये पूछा गया था कि अगर हम CRPC की बात करें तो महलाओं को 46 clause 4 के according हम रात में arrest नहीं कर सकते लेकिन situation ऐसी है कि जहाँ पर एक महला आकर रात में अंदादंद firing शुरू कर देती है तो पुलिस वाले उसके सामने है लेकिन उसको arrest नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर 46 clause 4 यहाँ पर उनको obligation दे रहा है क्योंकि word shell का यहाँ पर इस्तमाल किया हुआ है तो पुलिस को ये चीज माननी ही होगी तो क्या इसमें से पुलिस officer फटाफट railway station से या फिर bus stand से judicial magistrate first class के पास जाएगा और भागते हुए कहेगा कि साम एक महला वहाँ पर AK-47 से firing कर रही है इसको arrest करने की permission दो ठीक इसको arrest करने की permission दो अब फिर वो फटाफट से लोटके आएंगे फोन करके अपने officerों से कहेंगे कि जाके arrest कर लो sir ने sign कर दिये क्या यह possible है तब तक वो 200-500-1000 लोगों को यह के 47 से उड़ा चुकी होगी अब देखो इसका interpretation क्या है इसका bear act के according जाएंगे तो judicial magistrate की permission लेना नैसेसरी है लेकिन ऐसी situations के लिए practical based और interview based situation के लिए आपको neutral होकर जवाब देना होता है तो इसका जवाब आप लोग आज गुरूप पर discuss करेंगे जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं वहाँ पर मैं दूँगा और नहीं तो कल की class मैं दूँगा बहुत ही interesting question पूछा गया था इंटरव्यू में जो candidate से पूछा गया था पुलिस ऑफीसर ही उसको अरेस्ट करेगी clear next question पर आईए फटापट से even a circumstances may arrest woman during a daylight it was laid down in which one of the following case यहां तक कि एक परिस्तिती में दिन में उजाले में भी महला को गिरफतार किया जा सकता है यह निमलिखित में से किस में निर्धारित किया गया था state of महराष्ट वर्सेश Christian Community Welfare 2004 एंड राजकुमारी वर्सेश SSO Noida जोगेंदर सिंग वर्सेश स्टेट अफ यूपी नीरश्टर्मा वर्सेश स्टेट अफ यूपी राजकुमारी वर्सेश SSO Noida बताए किस case में यह जो है held किया गया था कि एक महला को during daylight ही जो है arrest किया जाएगा clear बहुत ही recent और landmark judgment है किसका भाई अभी से telegram group पे answer discuss करना क्यों सुरू कर दिया पहले आकर पहले class तो कर लो आगे कोश्चन देख लो फिर class के बाद discussion कर लेना अपने सारे ठीक है देखो यहां पर क्या कह रहा है यहां पर यह जो landmark case है यह हमारा honorable supreme court of India का है और यह 1994 का case है जोगेंदर बनाम यूपी राज जो है जोगेंदर बनाम state of यूपी के case में इसको discuss किया गया था clear तो option number B is the correct answer of this question most important question है arrest को लेकर वो भी जो है woman की arrest को लेकर supreme court का जो कि हमें repeatedly और regressively exams में पूछा जाता है clear तो यहां पर option number B is the correct answer of this question clear तो चलो आगे चलते हैं next question पर under section 41 of CRPC the power of police to arrest a person ठीक दंद प्रक्रिया सहेता 41 के according police को किस व्यक्ति को गिरफतार करने की सकती है cover all cases option B is limited to the cases mere suspicion option C is confined to a cases reasonable suspicion it does not cover any cases from the army desertor सभी मामलों को cover करता है केवल संदेय के मामले की मामलों तक ही सीमित है उचित संदेय के मामलों तक सीमित है या फिर सेना के भगोडे के मामले को cover नहीं करता है clear बताईए फटाफट से जल्दी से answer करो important है section 41 section 41 में जो जो चीजें आपको बताई गई है उन सारी चीजों की क्या उन सारी चीजों की list आपको याद होनी चाहिए और अगर हम इसको याद करने की बात कहें तो आज जो है telegram group पर रात को आपको क्या मिलेगा इसका एक table और content और short form मिलेगी जिससे आप section 41 में लिखी सारी जो है क्या बातों को याद कर सकते है section 41 बड़ा section है और इससे कम से कम कम से कम मैं आप से कहूं कि 20 तरीके के question इससे बन सकते है clear तो यहाँ पर section 41 पावर देता है police officer को कि ऐसे सारे police officer उनको arrest किया जा सकता है कब जब कोई भी reasonable suspicion होगा तो उचिस संद्य के मामलों तक ही सीमित है और यहाँ पर जो है इसको arrest किया जा सकता है तो option number C is the correct answer इसके जो 10 grounds हैं इसकी short form आज रात को telegram group पर एक paper पर बना कर इसकी एक story बना कर आपको provide कर दूँगा और यह story आपकी बहुत ज़्यादा helpful रहेगी क्योंकि इन 10 grounds में से भी कई बार हमें question देखने को मिलते हैं कि section 41 के according इन जो है grounds पर police आपको arrest कर सकती है या नहीं clear moving ahead next question पर आईए which section of the criminal procedure code provides the protection to the member of armed forces सभी को आता होगा कि कौन सा section हमारे armed forces के लोगों को arrest करने की protection provide करता है कि हम उनको journal police उनको arrest नहीं कर सकती तो यह section 45 है detail में discussion हो चुका है repeat हो गया question कोई बात नहीं option number B is the correct answer of this question moving ahead next question it is mandatory for a police officer to inform the person arrested the ground of arrest and right of bail if the offense is not bailable ठीक एक police अधिकारी के लिए गिरफतारी के किये गए व्यक्त गिरफतारी के आधार और यह अपराद गैर जमानती नहीं है तो जमानत के अधिकार के बारे में सूचित करना अनिवार है CRPC section 49, CRPC section 50 CRPC section 51, section 54 यहाँ पर कह रहा है कि mandatory है किसके उपर police officer के उपर अगर वो किसी भी व्यक्ति को arrest करके लाया है तो किस grounds पर उसको arrest किया गया है और क्या उस व्यक्ति को बेल का अधिकार है या नहीं तो वो police officer क्या करेगा उस व्यक्ति को यह सारी information provide करेगा यह जो है क्या mandatory obligation है police officer के उपर जो उसको करनी ही करनी होगी क्या करनी ही करनी होगी थी उस व्यक्ति को बात क्या करता है, इसको समझ लीजे, important section है, section 50, section 50 बात करता है, person arrested to be informed of ground of arrest and of all rights of bail, clause 1, every police officer or other person arresting any person without warrant shall forthwith communicate to him full particular of the offense for which he is arrested or other grounds for such arrest, यहाँ पर क्या कह रहा है, कि जैसे भी कोई भी police officer, every police officer, मतलब जितने भी police officer, पूरे all over India, किसी भी व्यक्ति को arrest करके लाते हैं, other person arresting any person without warrant, ठीक, या फिर कोई other person जो है, किसी भी व्यक्ति को arrest करता है, without warrant के, ठीक, तो जितने भी police officer है, other person जो भी authorized किये गए है, पुलिस के भी व्यक्ति को arrest करने के लिए, वो उसको जब arrest करके लाएंगे, तो वो किस लिए उस व्यक्ति को arrest करके लाएंगे, इसके सारी जानकारी उनको जो है, क्या करनी होगी, उनको provide करनी होगी, और उसके other grounds क्या क्या है, जिसके लिए उसे arrest किया गया है, ये भी चीज पूरा क्या बेल देने के लिए पूरी तरीके से एलिजेबल होते हैं तो second clause में ये बात लिखी दी गई है और ये repeated क्या repeated question है बेटा जो के आपका JLOS में पूछा जाता है कहां से section 50 के clause number 2 से as it is बिलकुल copy paste मिलने वाला है क्या as it is बिलकुल copy paste मिलने वाला है ये question कि अगर कोई भी police officer ऐसे किसी व्यक्ति को जो है क्या ऐसे किसी व्यक्ति को arrest करके लाया है जिसने हमारा non-bailable offense किया है ठीक accused of non-bailable offense he shall inform that person arrested that he has entitled to release on bail and that he may be arranged for sureties on the behalf तो यहां पर उसको police officer को arrest के grounds तो बता नहीं है पहले clause में दूसरे clause में ये भी बताएगा कि आपको इसलिए arrest किया गया है प्लस आप जो है थाने से ही bail लेकर जा सकते हैं उसके लिए आपको अपने securities को arrange करना है और जितने भी ऐसे लोग होंगे जिनको ठाने से bail दी जा सकती है वो जो है क्या होंगे वो सारे वो सारे लोग ठाने से ही क्या करते हैं police officer से bail ले लेते हैं clear very good mega very nice याद आ गया चलो वैसे कल की class में कराना था ये question डी के बासू landmark judgment है section 46 का इसमें पूरी guidelines क्या बताई गई है Supreme Court ने 12 guidelines बताई है लगबग 10 से 12 guidelines बताई है कि जब किसी भी व्यक्ति को accused को arrest करें आप arrest करके ला रहे हो तो ये 12 guidelines police को follow करनी ही करनी होंगे clear बहुत ही important case है डी के बासू जो के हमारे arrest से relate करता है इतनी बास समझाई जो बच्चे real देखते हैं उनका net तो खतम होगा यार तो real wheel मत देखा करो net बचा कर रख लिया करो यार इतनी important class है Reels में time waste मत करो Reels wheels देखने से कुछ नहीं होने वाला JLO का paper नहीं निकलेगा आपको करना क्या है Reels wheels का data बचा के रखना है एक घंटे की class के लिए क्योंकि यहां पर आपके JLO के paper को qualify करने की संभावना 70 से 80% है clear Reels मत देखो छोड़ दो Facebook, Instagram, Reels कुछ नहीं चलाना गाने भी नहीं सुनने YouTube पर data बचा के रखो data बचा कर अपनी इस class को करो moving ahead आगे चलते हैं next question पर section 53 of the code of criminal procedure amendment 25 of 2005 provides for the examination of option A by the medical practitioner arrested person accused of rape by the medical practitioner at the request of arrested person option C person accused of rape by a medical practitioner at the request of police officer option D person accused of rape by the medical practitioner at the request of the victim क्या कह रहा है जो 53A है देखो 53A 54A दोनों ही most important question है किस amendment से जोड़े गए और इनकी enforcement date क्या थी ठीक है पेटा तो यहां पर याद रखेगा कि 53A और 54A दोनों ही important question है जहां पर हमसे सारी चीज़ें पूछी गई है 54A में हमसे क्या पूछा गया है 54A में हमसे TIP का concept Test Identification Parade का concept पूछा गया है और हमें बताया गया है मतलब पूछा क्या गया है बताया गया अगर एक्जाम पूछा जाएगा तो TIP के ऊपर section 54A से पूछा जाता है और TIP का Indian Evidence Act का कौन सा section है comments करके बताना ठीक तो अगर हम 53A की बात करते हैं तो 53A बात करता है किसकी examination of person accused of rape by the medical practitioner बलतकार के ROP व्यक्ति का चिकित्सक व्यविसाय द्वारा संचार मतलब द्वारा जाच ठीक तो ये जो हमारा 53 इस question का यो सही answer है person accused of rape by a medical practitioner at the request of police officer ठीक तो option number C जो है सही answer हो जाएगा पुलिस अधिकारी के द्वारा अन्रोध पर चिकत्सक द्वारा बलतकार ROP व्यक्ति का medical examination ठीक option number C is the correct answer of this question very nice Indian Evidence Act का section number 9 है जो कि test identification parade की बात करता है test identification parade का question आएगा तो बता दूँगा के TIP का concept क्या होता है और कैसे इसको जो है हम लोग use में लेते हैं option C इसका बिल्कुल सही जवाब है next question पर which one of the following section of CRPC 1973 it is mandated to produce the person arrested before the magistrate within 24 hours दंद प्रकिया सहनेता 1973 के निमलिखित मैं से किस दाराव है गिरफ्तार व्यक्ति को गिरफ्तारी के 24 घंते के वीतर magistrate के समख space करना अनिवार रहे है most important most important क्या लिखू यार very very important हर एक जो है paper में JLO का paper हो APP का paper हो ADPO का paper हो या फिर किसी भी state judiciary का paper हो या law से related law से related कोई भी paper जहां CRPC आती है वहाँ पर ये question as it is चिपका हुआ मिलता है clear किस किस section में दी गई है ये बात हमें बताई गई है section number 57 of CRPC में और section 57 बात करता है कि जब भी कोई भी police officer किसी भी बंदे को arrest करेगा arrest करने के बाद में 24 घंटे से जादा without the judicial magistrate की permission के वो अपनी custody में नहीं रख सकते अगर वो रखते हैं तो वो क्या कर रहे हैं उसके fundamental rights का violation कर रहे हैं article 22 clause का violation किया जा रहा है तो 57 ने ये obligation लगाई है सारे police officers पर कि अगर आप किसी को arrest करके लाए हैं समझने वग्याली बात अब आने वाली है समझना ध्यान से arrest करके लाए हैं तो जब से आपने उस व्यक्ति को arrest किया है तो जो जितना time suppose करिये दिल्ली से किसी इंसान को arrest किया गया और इसको arrest करके आगरा वाली police ले जा रही है चार घंटे का समय लगता है arrest करने में जर्नी में ठिक दिल्ली से आगरा ले जाने में और उसके बाद यहाँ पर suppose करो 9 बजे सुबा arrest होता है एक बजे police आगरा पहुंसती है 1 पीम पे तो police का ये अधिकार है कि आगरा वाली police इस time को include नहीं करेगी 24 गंटे में मतलब 9 बजे से इसकी counting नहीं होगी 1 बजे से क्या sorry 1 बजे से इसकी counting सुरू होगी जैसे ही वो जो है police स्थाने में पहुंचेगा और उसको जो है कब तक within 24 hours ठीक जो हमारा time होगा किसका जो हमारा journey का time होगा वो इसमें exclude किया जाएगा include नहीं किया जाएगा 24 गंटे में police officer को उस व्यक्ति को किसके सामने judicial magistrate के सामने पेश करना होगा और उसके बाद judicial magistrate को सारी चीज़े बताने के बाद अगर judicial magistrate को ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति को police जो है क्या police custody में भेजा जाएगे तो वो जो है PC अलाव कर देते हैं वनना वो judicial custody BJC अलाव करते हैं maximum police custody कितने दिन की हो सकती है कोई बता सकता है अगर किसी को police custody में भेजा जाना है तो कितने दिन के लिए पुलिस कस्टडी में भेजा जा सकता है ये चीज आप से यहाँ पर पूछी जा रही है maximum जो है जुडीशल मजिस्टेट कितने दिन तक की पुलिस कस्टडी को award कर सकते हैं 15 दिन कितने 15 days तक कर सकते हैं और ये 15 days के बाद उनको उसको जुडीशल कस्टडी में नयाया खिरासत में भेजना ही भेजना परता है clear और अगर जुडीशल मजिस्टेट नहीं है उसकी जगा पर अगर कोई भी duty magistrate है जो के judicial magistrate के कामकाज को देख रहा है तो duty magistrate जो है कितने दिन तक के लिए grant करेगा duty magistrate जो है क्या total seven days के लिए कितना seven days के लिए grant कर सकता है और इस से ज़्यादा seven days से ज़्यादा judicial magistrate यहाँ पर लिख दिया मैंने दिखनी रहोगा आप दिख रहोगा ठीक तो जो हमारा duty magistrate होता है वो जो है सिर्फ और सिर्फ किसके साथ दिन ज़्यादा की police custody नहीं दे सकता police custody और judicial custody में जो है क्या होता है बहुत फर्क होता है police custody में police ही जो है सर पे चड़ी रहती है और वही accused की custody रखती है जबकि judicial magistrate की custody में या फिर judicial magistrate की custody में किसी को भेजा जाएगा तो वो जो है कहाँ पर जो proper jail होगी वहाँ पर उसको भेजा जाएगा और अगर police custody में भेजा जा रहा है तो police custody का मतलब क्या है बिटा police custody का मतलब होता है या तो अगर police थाने वाली है तो थाने वाली या फिर कोई भी special agencies है तो उनका जहाँ पर headquarter होगा वहाँ पर उस ब्यक्ति को पुलिस custody a lot कर सकते हैं तो यह 5-6 question है क्या 5-6 question है जो आपको इससे बनते हैं और यह बार बार repeatedly आप से पूछे जाते हैं I hope इतना समझ में आया होगा बहुत important section है यह हमारा section number 57 जो कि बार बार repeatedly इसमें में में भी बहुत सारे question बेटा हमसे पूछे जाते हैं 57 पर ठीक चलो अगर मजा आ रहा है तो फटाफट से एक बार fire बना दू और session को like कर दो फटाफट से जल्दी से like कर दीजे फिर चलते हैं अगले question पर बोलते बोलते काफी समय हो गया judicial custody बारा जब time आएगा न तो बताऊंगा कौन magistrate कितने दिन की judicial custody grant कर सकता है उसके बाद में कब default will का rise or ride होता है ये सारी चीजें तो इतनी interesting तरीके से table बना के समझा दूआ है जब दो table अब तक बना के समझाई है ठीक एक तो CRPC का किस level पर काम चलता है वो बताया दूसरा क्या बताया कि कौन सा magistrate कितनी punishment दे सकता है आगे का मत पूछा करो कि आगे जब वो आएगा तो इतना बहतरीन तरीके से graph बना के समझा दूँगा कि उसको बना लिना कभी वो चीजें आपकी गलत नहीं होने वाली है क्लियर हूँ इतनी बात चालो सबको बज़ा आ रहा है फायरी फायर चल रहा है अस तो फायर चालो next question पर आईए बेटा जल्दी से ए रिपोर्ट ऑफ परसन arrested without warrant shall be given by the officer in charge of police station 2 बिना वारंट के गिरफतार किये गए व्यक्ति की रिपोर्ट पुलिस सेशन के प्रभारी अधिकारी द्वारा दी जाएगी option A district magistrate को subdivisional magistrate को judicial magistrate first class को either district magistrate और subdivisional magistrate केवल जला अधिकारी केवल उप विवागिय मजिस्टेट प्रसम स्रेडी magistrate magistrate या तो जला magistrate या उप विवागिय मजिस्टेट किसकी बात कर रहे है जहां पर क्या without warrant किसी भी व्यक्ति का क्या किया गया है without warrant arrest किया है officer in charge of police ने officer in charge of police station ने अगर किसी को arrest कर लिया है किसके without warrant के तो without warrant में आपको क्या बता रहा है तो ये वाली जितने भी arrest होंगे without warrant वो जो है police officer या officer in charge of police station की responsibility है कि वो district magistrate या फिर sub-divisional magistrate को क्या किया जाएगा sub-divisional magistrate को भेजेगा ठीक तो option number D सही answer है कौन सा जवाब सही है बड़ा बड़ा लिख दिया है D इसका बिल्कुल सही जवाब है A B C मत करिये ठीक D is the correct answer next question which one of the following section of CRPC provide identification of arrested person अब देखो यहाँ पर क्या गह रहा है identification of क्या गह रहा है identification of arrested person that is test identification परेश्ट TIP की बात कर रहा है CRPC की निमलिखित में से कौन सी धारा गिरफतार व्यक्त की पहचान प्रदान करती है 54, 55 A, 54 A या फिर 7 A बताएं फटाफट identification of arrest किसमें दिया गया है 54 A में किसमें option number C identification of person arrested किसमें प्रोवाइड किया है हमको 54 A में option number C जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है A वाले सारे section 41 हो 41 A हो जितने भी हमारे 41 से लेकर 60 के बीच में A मतलब amendment से जितने भी section जोड़े गए है उन सारे sections को याद करके रखना most important है हमारे JLO के prospective से किस amendment से जोड़े गए 2005 का था 2008 का था 2013 का था और ये amendment कब force में आए ये सारी चीजें बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है important हो जाती है ठीक तो option C जो है इसका विल्कुल सही जवाब है next question पर आईए फटावट से if a person in the lawful custody escapes the person from whose custody he escaped may immediately pursue and arrest him ठीक तो यहाँ पर क्या गह रहा है कि अगर ऐसी situation है याद कोई व्यक्ति कानूनी हिरासत से भाग जाता है तो वह व्यक्ति जिसकी हिरासत से भागा है तुरंत उसका पीछा कर सकता है और उसे गिरफ्थार कर सकता है option A within the local limits of the police station concern within the local limits of district within the local limit of state in any place India क्या गह रहा है कि एक व्यक्ति जिसकी lawful custody में कोई भी व्यक्ति रखा गया था और वो व्यक्ति जो है उसकी custody से क्या है भाग खड़ा हुआ उसको pursue कर सकता है और ढूड कर अगर वो पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी पाया जाएगा तो उसको क्या किया जाएगा उस व्यक्ति के द्वारा arrest कर लिया जाएगा section number 60 of criminal procedure code में बात हमको बताई गई है in any place of India याद रखिएगा same wording आपसे चिप की हुई मिलेगी JLO के paper में clear हुई त्रीवत next question पर आते है next question पर आने से पहले option D is the correct answer power on escape to a person or retake clause 1 if any person in lawful custody escape or escape or is rescued the person from whose the custody he escaped or was rescued may immediately pursue and arrest him in any place in the India ठीक तो क्या बता दिया के 60 के clause 1 में section 60 के clause 1 में बता दिया कि जिसके कस्टडी से escape करेगा या फिर उसको अगर rescue किया जाना है ढूरा जाना है तो police officer का अधिकार है कि police officer भाई साब जो है क्या करने वाले हैं उसको जहां जिसकी कस्टडी से भागा है all over India जाकर rescue कर सकते हैं आज हम अपने JLO की free series में code of criminal procedure के lecture number 4 पे हैं आज हम जो है summons warrant और किसके बारे में proclaimed offender के बारे में और 91 से लेकर 95 तक के important provisions को पढ़ने वाले हैं clear चलो start करते हैं आज की class सबसे पहले service of summons on corporate bodies and societies may be affected by serving it on option A the secretary option B the local manager and the other principal officer of the corporation the letter sent by the register post address to the chief officer or the corporation of India option D any of the above ABC is the correct answer corporate निकाहों और society पर summons की तलीम करने को उसे प्रभावित किया जा सकता है किसके पास सचेव इस्थानिय प्रवंदक या निगम के अन्य प्रमुक्क अधिकारी भारतिय निगम के मुख्य अधिकारी को संसोदित संसोदित पंजी क्रेट डाक के द्वारा भेजे गए पत्र या फिर उप्रोक्त A, B, या C बताई जल्दी से देखिए अब कल तक मैंने आपको 60 तक करा दिया था और 60 A भी एक important section है इसको भी जो है prelims के लिए देखते हुए जाना और इसके बाद अब हम आ गए हैं अपने summons के procedure पर और summons का procedure अगर आपको पढ़ना है तो 61 से start होकर 67 तक जो है हम इसके detailed provisions को discuss करेंगे क्योंकि यहां से ही हमारे सबसे ज़्यादा prelims के question बनते हैं clear हुई इतनी बाद तो इसका answer करिए यह कौन से section से question है कोई मुझे बता सकता है कि section से question है जल्दी से बताए कहां से है यह section section number बताओ section का इससे है clear देखो summons के जितने भी rules है या फिर जितने भी regulations है पहले उसको एक बार bear act से discuss करेंगे और उसके बाद हम से section के questions करेंगे ठीक जिससे के आपको यह सारी चीज़े याद हो जाए तो फटाफट से हमको करना क्या है हमको जो है सबसे पहले अपने आ जाना है bear act पर खोल लो bear act और अब जो है हम summons की सारी चीज़ों को पढ़ना इस्टार्ट करते हैं देखी यहाँ पर आपसे कह रहा है chapter number 6 में हमको बताया गया है summons के बारे में procedure to procedure to compare appearance कैसे कैसे किसी भी व्यक्ति को बुलाया जा सकता है यह जो chapter number 6 है इस chapter number 6 में हमें इतना बताया है कि कब हम किस इनसान को court में किस तरीके से बुलाएंगे सबसे पहले चाहें कोई भी accused हो चाहें कोई भी victim हो या फिर उससे related कोई भी eye witness या witnesses हो हम क्या करते हैं सबसे पहले अगर court को किसी भी व्यक्ति को अपने सामने उपस्तित करना है बुलाना है तो उसके लिए summons issue किये जाते हैं summons issue करके उसको ये इतला दी जाती है कि आप इस तारीकों court में आएं और अपनी जो है सारी चीजों को discuss करें जो भी आपका matter है अगर वो इनसान disoway करता है summons को और summons के disoway करने पर court के बार-बार repeatedly summons भेजे जाने पर वापस नहीं आ रहा है तब क्या किये जाएगा तब जो है उसको warrant issue किये जाएंगे summons में तो court जो है आपको post के थुरू या फिर जो भी court officers होते हैं उनके थुरू भिजवा देगा और एक वो notice देकर चले जाएंगे और उस notice से आपको ये पता चल जाएगा कि आपको किस दिन पर किस समय court में जाना है और आपका क्या matter है ठीक लेकिन अगर आप court के बुलाने पर नहीं जाते हो तो इस cases में summons के बाद court जो है warrant को issue करती है warrant को issue करने का main motive क्या है कि court का कोई अधिकारी आपके पास जाएगा warrant लेकर और आपको arrest करके उठा कर court के सामने paste कर देगा दूसरा step होता है जब summons नहीं follow हो रहे है तो warrant किया जाता है और अब जब warrant नहीं होते है तो उसके बाद में क्या होता है उसके बाद में आपका कुर्की की जाती है कुर्की का बतलब आपकी property को attach कर दिया जाएगा आपकी property को court जब्त कर लेगी ठीक तो यही procedure जो है हमें यहाँ पर बताया गया है और इस chapter को तीन parts में बाटा गया है सबसे पहले section 61 बात करता है किसकी forms of summons की तो यहाँ पर section 61 का जो motive है वो क्या बता रहा है forms of summons के बारे में बता रहा है forms of summons में सीधे लिखा है कि every summons issued by the court under this court shall be in writing ठीक तो यहाँ पर क्या बता दिया आपको कि जो आप summons issue कर रहे हो वो कैसे होंगे वो आपके summons जो है writing में होने चाहिए अगर writing में नहीं है तो वो जो है क्या वो valid summons नहीं होंगे और writing में होने के साथ summons की essential qualification आ गई है आपर पहला क्या बताया कि जितने भी summons court issue करेगी वो writing मतलब लिखित में जाएंगे और उसका जो है duplicate copy भी भेजी जाएगी तो यह दो condition prelims exam में हमसे पूछी जाती है तीसरी signed by the presiding officer of such court मतलब जो भी presiding officer है जो उन summons को भेज रहा है ठीक तो उसके जो है क्या कराई जाएंगे signature होने चाहिए जो भी summons भेजे जा रहे है उस पर clear तो यह तीन basic essential condition है by or by such officer as the high court may from time to time by rules direct and shall bear the seal of the court तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो भी हमारे summons भेजे जाएंगे इसमें 5 बाते याद रखने बाली है पहली क्या है कि यह writing में भेजे जाएंगे दूसरी है कि इनको duplicate में भेजा जाएगा तीसरी कि जिस भी court के द्वारा summons को issue किया जा रहा है उसका जो भी presiding officer या sitting judge होगा वो जो है क्या करेगा अब इसके signature करेगा और चोथी condition है या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको authorize कर रखा है high court ने तो high court के द्वारा authorize किये हुए व्यक्ति जो है summons के भेज सकते हैं और जिस court से वो summons भेजे जा रहे हैं उसका जो है क्या होगा उसका पूरी तरीके से महर भी लगी होनी चाहिए तो ये तो summons की basic necessity है कि इस तरीके से summons भेजे जाते हैं और ये पांच वो question ही आपसे prelims में पूछे जाते हैं summons serve कैसे किये जाएंगे ये 62 में बताया गया है तो अब हम आ रहे हैं अपने 63 पर और 63 के question में हमसे क्या पूछा गया था कि जो है service of summons corporate body and society may be effective on कब जो है किसी भी अगर body को या society को service of summons किया जाना है तो कैसे हम summons करेंगे देखिए 63 हमको बताता है कि हम उसके secretary को local manager या फिर जो भी principal office है corporation का वहाँ पर वो summons बेज सकते हैं तीसरा letter जो है जो भी registered post है या फिर chief officer corporation of india किसी भी corporation का जहाँ पर head office है उस पर भी summons किये जा सकते हैं तो 63 ने हमको बताया option number A, B और C तीनों ही तरीके से जो है क्या किया सकता है summons को भेजा जा सकता है D is the correct answer 63 कह रहा है service of summons on a corporation may be affected by serving it on a secretary जब हम किसी भी corporation को summons करना चाते हैं तो वो जो है किसको किये जाएंगे वो जो है secretary को किये जाएंगे local manager को किये जाएंगे और other principal officer of the corporation जो उसके other principal officer होंगे उनको भी summons किया जा सकता है और by letter sent by the register board address to the chief officer of the corporation in india या फिर जो भी उसका chief office है all over india उसके जो है किसको उसके head को chief officer को भी summons किया जा सकता है in which case this service shall be deemed to have been affected when the letter would be arriving in ordinary course of the post ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि summons सर्व कब माने जाएंगे यह भी यहाँ पर बता दिया कि अगर registered post से किस से registered post से summons भेजे जा रहे हैं तो जैसे ही वो registered post जो है हमारे in offices का नाम लिखा हुआ है वहाँ पर पहुँचेगा वैसे ही यह मान लिया जाएगा कि क्या हुआ कि वैसे ही यह मान लिया जाएगा कि यह service of summons हो चुकी है clear तो यहाँ पर 63 बहुत जादा important है और सारे ही लोग क्या कर सकते है summons को जो है इनके पास बेजा जा सकता है तो option D जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है नई कुछ मिशनी किया है class बस अभी start हुई है पहला question ही हम discuss कर रहे थे summons का मैंने 61 पढ़ाया है और 63 का यह question हमने deal किया है very good evening all of you क्यों late हो रहे हैं आज सारे बच्चे class तो थी ना आज की तो फिर आप late क्यों आ रहे हो class late start होने का मतलब यह था कि JLO का postpone हो गया एक्जाम उसका notification के लिए एक video करना था 10 minute का video था उसके बाद मैंने class start कर दिया next question पर आईए summons issued by the court under the code of criminal procedure 1973 must be in writing duplicate both A and B in writing or signed by the presiding officer of such court bearing the seal of the court ठीक तो यहाँ पर क्या कहे रहा है कि अगर हम CPC 1973 के तैद नियाले द्वारा जारी summons की आवस्चता होनी चाहिए लेखन में प्रतलीपी में दौनों A और B ऐसे नियालों के पीठा सी नदिकारी के द्वारा लिखेत और पास्तात्रिच जिस पर नियाले की महर लगी हो बताइए यहाँ पर देखो अभी मैंने आपको 61 पड़ाया है 61 में 5 requirements थी क्या-क्या थी सबसे पहले summons writing में जाएंगे दूसरा summons duplicate में जाएगा तीसरा जो भी presiding officer of court है उसका signature होना चाहिए चोथा के presiding officer of की जो भी office है जो भी court कर रहा क्या जो भी court कर भेज रहा है summons वो जो है किसके लिए उसकी जो है seal होनी चाहिए और पांच वा के अगर high court ने किसी भी व्यक्ति को authorize कर रखा है किसके लिए authorize कर रखा है summons को भेजने के लिए तो वो जो है क्या वो summons को भेजने के लिए पूरी तरीके से eligible है वो भी summons को भेज सकता है तो ये बात हमको section 61 ने बताई है इसका जो सही answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा option D हो जाएगा देखो यहाँ पर एक चीज missing रह गई है and option D ठीक तो ये तीनों ही eligibility criteria है तो option C जो है इसका सही answer है यहाँ पर type करना मेरे से रह गया है बच्चा के option number कौन सा option number C is the correct answer A, B and D all of the above is the correct answer of this question clear क्योंकि writing में भी भेजेंगे duplicate में भी भेजेंगे और ये जो है signed by presiding officer और उस court की महर लगी होनी चाहिए जो उसको भेज रहा है ये चीज हमको यहाँ पर बताई गई है clear तो all options आई है यहाँ पर एक typical error है अब भी बोल दे रहा हूं जो PDF लेकर बाद में पूछेंगे के sir आपने C answer क्यों बताया था उनके लिए confusion होगी clear चलो next question पर आते हैं next question है हमारा how the summon serve सम्मन जो है कैसे serve कराया जा सकता है सम्मन कैसे तामील हुआ option a एक पुलिस अधिकारी द्वारा निया लेके एक अधिकारी द्वारा किसी अधिकरित लोग सेवा लोग सेवक के द्वारा उपरुक्त में से किसी के द्वारा how the summon serve by the police officer by an officer of court by any authorized public servant या फिर by any of the above जल्दी जल्दी करिए आज क्योंकि time कम है class थोड़ी लेट शुड़ू हुई क्योंकि एक और important update देनी थी कि JLO का exam postponed हो गया है हिंदी वाले फटापट से पढ़के बताएं यहाँ पर पूछ रहा है how the summon serve सम्मन को कैसे serve कराया जा सकता है ये question आपको प police officer को appoint किया कि आप जाकर Mr. X को ये summons deliver करके आओ ऐसे ही any officer of the court court के जो officers होते हैं उनको जो है summons को serve करने के लिए दिया जा सकता है तीसरा कोई भी authorized public servant जिसको के court ने authorized कर दिया है summons को serve करने का ठीक तो यहाँ पर तीनों ही लोग क्या होते है eligible होते है summons को serve करने के लिए option number D जो मजलो कि हम जो है summons को CRPC में पढ़ते क्यूं है और इनका क्या rule है suppose करिए इस line के थुरू summons warrant और attachment property का concept समझा दूँगा अगर किसी A और B के बीच में जगडा हुआ उसकी FIR होई FIR होने के बाद investigation होई investigation होने के बाद में final report submit की गई final report submit करने के बाद judicial magistrate ने अपना judicial mind क्या judicial mind apply किया यह जो इतनी stage हो गई वो हमारी investigation की stage होती है ठीक है और यह जहां पर judicial magistrate को final report submit कर देती है यह जो stage होती है वो हमारी कौन सी होती है यह inquiry की stage होगी inquiry की stage होगी उसके बाद जैसे ही judicial magistrate ने framing of charges किया charge frame किये और charge framing के बाद दोनों ही party को mr.ab जिनके बीच में जगड़ा था उनके उपर जो भी charges लगे उसको frame करने के बाद यहां से start हो जाता है हमारा trial का stage तो इस trial के stage में जरूत पड़ती है किसकी summons के भेजे जाने की वारंट के issue किये जाने की और attachment करने की या फिर proclamation करने की ठीक अब याद रखेगा यह चारो stage कहां पर यहां पर काम आती है तो जनरली क्या होता है यह तीनो stage हो गई इसके बाद जब trial चुरू होता है तो court यहां पर तो FIR करा के यह लोग अपने घर चले गए investigation हो चुकी है अब judicial magistrate ने का हावाई इसमें कुछ गड़वड हुई है अपना mind apply किया और उन्होंने inquiry करना शुरू कर दी charge frame होने के बाद जो ह hearing की date fix की गई है कितना किस time पर जो भी time दिया जाएगा 2 p.m. on 31st August ठीक तो आप आओगे तो इसी लिए क्या करते है information provide करने के लिए क्या किया जाता है information provide करने के लिए सबसे पहले जो है क्या किया जाएगा सबसे पहले यहां पर court summons issue करेगी summons issue करने का motive है कि parties को information दी है और किस matter के लिए court में आना है ठीक अगर parties summons issue करने के बाद court में time to time आती रही तो उनको जो है क्या उनके against में warrant issue नहीं होगा या फिर जब भी क्या जब भी ऐसा matter है जहां पर warrant issue करना mandatory है जिससे कि जो भी अमारा व्यक्ति होगा वो व्यक्ति किसी भी अपने witness को नुक्सान उनको disappear ना करें तो उसको arrest warrant के थुरू arrest करा लिया जाता है लेकिन जब आप सब court की नहीं सुन रही हो और summons भेजे जाने के बाद यहां पर नहीं आ रही हो तो उस case में आपको देखने को मिलता है कि उसके बाद में court जो है क्या करती है आपके warrant issue करती है और warrant में यहां पर त लब जिसको appoint कर रखा है summons serve करने के लिए और यह जाकर police officer आपको यहां पर arrest arrest करने की कोई बात नहीं कहेगा बस normal information देगा कि यह summons आए है और इसके time पर आपको court में जाना है जब आपने यह सारा procedure follow नहीं किया उसके बाद court क्या करेगी आपको बुलाने के लिए क्योंकि trial च ठीक तो जब summons को डिसोबे किया जाता है तो warrant issue किये जाते हैं और जो भी व्यक्ति warrant के issue होने के बाबजूद भी भाग जाते हैं और यहां पर court के सामने नहीं आते ठीक warrant भी issue किये warrant पर भी वो इंसान नहीं आया तो उसको जो है क्या हम PC declare कर देते हैं PC declare कर देते हैं proclaimed offender इसको declare कर दिया जाता है proclaimed offender का मतलब जहां भी जिस भी इस्तिती में यह व्यक्ति पाया जाएगा इसको arrest कर लिया जाए और फला-फला court के सामने क्या किया जाएगा इसको फला-फला court के सामने भेज दिया जाए देख रहा है ना proclaimed offender declare कर दिया और proclaimed offender declare होने के बाद भी वो जो है court में नहीं appear हो रहा है, तो उसका क्या करेंगे, जो भी उसकी property होगी, जो भी क्या होगा, उसकी property होगी, उसका attachment कर दिया जाएगा, और attachment करने के बाद, उसकी property को sale कर दिया जाएगा, यही जो है chapter number 6, of criminal procedure code, 1973 का पूरा का पूरा concept है, मैं आशा करता हूँ, कि आपको यह procedure समझ में आया होगा, 4-5 नवंबर हो गई है, मैंने एक वीडियो बना दिया है, अल्रड़ी इसलिए, क्योंकि बार बार classes में आप यह पोस्ट है, इसी वैसे इस session से पहले, 6 वजे बाला वीडियो देख लो, पोस्ट पंड हो गई है, कहाँ पर notification है, और कहाँ बताया है, अब यह बताओ, यह clear हुआ या नहीं, ठीक, यह chapter number 6 का मूल मंत्र है, जो भी हम chapter शुरू करते हैं, उसकी पहले सारी knowledge ले लेते हैं, clear हुई इतनी बात, ऐसे ही आपको chapter wise हर एक concept को, CRPC के लिए बच्चा, समझना ही समझना पड़ेगा, तभी आपको code of criminal procedure 1973, बिल्कुल समझ में आएगा, अगर नहीं हुआ हो, तो मैं आप हट जाता हूँ, इसका इश्किन सोट ले लो, और fair writing में, अपने समझने के लिए, अपनी notebook पर एक paper लगा कर, इसको क्या कर लेना, paper लगा कर, लिख लेना, clear, क्योंकि ये PDF में, अटेच होकर नहीं मिलने वाला, clear, चलो, तो इसका जो है, क्या हो जाएगा, option number D, कोई भी इंसान क्या कर सकता है, कोई भी उपरुक्त में से, दर्साय आएगे हो अव्यक्ति, जो है, summons को सर्व कर सकता है, clear, चलो, आगे चलते हैं, next question पर, where the person summons is in the active service of the government, the court issuing the summons shall ordinary send it in duplicate to the head of the office, in which such person is employed, this is provided by section 63, 64, 65, या फिर 66, आप से यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है, पहले इसको समझिएगा, जहाँ तलब किया गया व्यक्ति सरकार की सक्री सेवा में है, तो सम्मझ जारी करने वाली नियाल है, आम तोर पर इसे दो प्रतियों में उस कार्याले के प्रमुक को भेजेगा, जिसमें ऐसा व्यक्ति कार्यारत है, यह कहाँ पर दिया गया है, अब यहाँ पर एक और चीज़ समझा जेता हूँ, गवर्मेंट सर्वेंट की अगर बात आती है, ऐसे गवर्मेंट सर्वेंट जो के हमारे किसी भी गवर्मेंट ऑफिस में प्रिजेंट ली क्या है, वर्किंग है, तो अगर उनको सम्मंस भेजा जाएगा, तो कोट क्या करेगी, उनको सम्मंस उनके ऑफिस के हैड को भेज देगी, और उनके ऑफिस के हैड को अगर सम्मंस सर्व कर दिया गया है, उन गवर्मेंट इंप्लोईज के थ्रू, तो यह समझा जाएगा कि यह पूरी तरीके से क्या किया गया है, कि उसके खिलाफ कोई भी सम्मंस आया है clear तो यहां पर जो है क्या यहां पर यहां पर यह आपको देखने को मिलता है section number 66 में ठीक तो government service on the government servant कैसे हम जो है government servant के ऊपर जो है service कर सकते हैं यह question हमको यहां पर देखने को मिलता है इसका जो सही answer हो जाएगा option number 66 clause 1 को detail में पढ़ना ह और यहां से ही हमें government servant को किस तरीके से क्या government servant को किस तरीके से summons भेजे जा सकते हैं यह चीज हमको पूरी तरह से पता चलती है तो option number D जो है इसका बिलकुल सही जवाब है clear section 61 clause 1 को पढ़ते है where the person summons is in the active service of the government यहां पर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसको summons किये जाने है लेक clear the court issuing the summons shall be ordinary send it in duplicate to the head of the office in which such person is employed ठीक तो यहां पर क्या बताए गया सबसे पहली बात कि अगर कोई भी सरकारी कर्मचारी है तो जो उसका officer होगा office का उसके पास में summons बेजा जा सकता है clear दूसरा such head shall therefore cause the summons to be served in the manner provided by section 62 and shall return to the court under his signature with the endorsement required by that section अब देखो यहां पर क्या बताए गया है जो हमारा section number 62 है section number 62 कहता है कि अगर किसी भी इनसान को summons serve किये गए हैं तो summons serve किये जाने के बाद में ठीक सम्मन सर्व किये जाने के बाद में जो भी हमारा presiding officer होगा या वो अपने काम को पूरी तरीके से जिस भी व्यक्ति को nominate करके भेजा गया है वो जो है क्या पूरी तरीके से summons service करने वहां गया भी या नहीं गया वरना अपने घर पर जाकर रोट कर आ गया और बोला कोट में कि वो इनसान तो हमको मिलाई नहीं तो इसलिए जब हम service of summ summons हो गए है या नहीं ठीक तो यही पूरी प्रक्रिया दोराई जाती है section 62 के according अगर किसी भी इनसान को service of summons हो गया है तब और अगर service of summons फेल रहता है मतलब जो भी हमारा officer court का summons को लेकर जाता है उसको वो व्यक्ति नहीं मिलता तो वो आकर court को inform करेंगे और एक teacher follow करने की बोल रहा है मतलब जो भी हमारा सरकारी कर्मचारी है जिसके उपर summons होना है उसको क्या किया जाएगा उस व्यक्ति के head office में summons भेजा जाएगा और head office का जो भी officer in charge होगा वो उसको receive करेगा receive करने के बाद उसकी जो एक copy होगी उसको जो है court जो भी इनसान लेकर गय या फिर inform करेगा court को कि आपने मेरे employee के against में जो summons भेजे थे वो मैंने जो है क्या कर लिए है issue मतलब वो receive कर लिए है और वो employee की responsibility है कि वो जो है अपने जो भी उसका कर्मचारी है उसको inform करेगा कि आपके लिए summons आए है ठीक such signature sell be the evidence of due service और जो क्या 62 के according क्या किया जाएगा section 62 के according जिस भी officer in charge को जो government servant है जिसके against में और summons भेजे गई थे उसका signature ये evidence होगा कि उस व्यक्ति को summons के थूँ ये इतला दे दी गई है कि उसके खिलाफ कोई भी summons आए है clear लगता है मजा नहीं आ रहा थोड़ा सा change करना पड़ेगा ज्यादा पढ़ा रहा हूं क्या ज्यादा पढ़ा रहा हूं क्या एक बर बताओ भटाफट से पहले ये बताओ समझ में आया इतनी चीजें एक साथ बहुत सारी चीजें पढ़ा दी तो हो सकता है नहीं समझ में आई हो समझ में आ भी राहे या नहीं आ रहा है इतना बता दो समझ नहीं आएगा तो क्लास को कराने का कोई फायदा नहीं होगा हाँ ना कोई किसी का जवाब मिलेगा अब तक जितनी चीज़े मैंने पढ़ाई है वो सारी चीज़े समझ में आई या नहीं आई अच्छे से पक्की बात है आ रहा है इंपोर्टेंट है समझ का पार्ट बेटा और इसमें सेक्शन 61 से लेके 67 तक कंटिनुसली कुशन पूछे जाते हैं इस वएसे इतनी सारी चीज़े आपको बतानी पड़ रही है चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट कोशन पर जिन को थोड़ा-थोड़ा समझ में नहीं आया इस लेक्चर को दोबारा देखना तब समझ में आएगा जेलो वाला postponement की इतनी excitement है कि कुछ नहीं आ रहा समझ में ठीक चलो next question पर आओ as provided by section 75 of CRPC the police officer or the other person executing a warrant of arrest is required to जैसे कि CRPC की धारा 75 प्रदान किया गया है कि CRPC गिरफतारी warrant निस्पासित करने के पुलिस अधिकारे या फिर अनिवक्ति को ऐसा करना आवस्चक है option A it notify the substance thereof to the person to be arrested so the warrant to the person to be arrested if so required option C give a copy of warrant to the arrested person बोथ A and B क्या कह रहे हैं कि अगर किसी भी इनसान को warrant दिया गया है warrant मतलब किसी भी इनसान को warrant को देकर जो है arrest करने के लिए किसी भी officer को police officer को या other person को भेजा है कि वो execute कराएगा warrant को और arrest करके लाएगा जिस भी व्यक्ति के नाम पर वो arrest warrant है ठीक तो ऐसे case में उसकी क्या-क्या responsibility है अच्छा पहले हिंदी वाला पढ़ दिया करें ठीक है पहले हिंदी वाला पढ़ दिया करेंगे कि वो किसी भी व्यक्ति के खिलाब warrant issue कर सकती है और जिस भी officer को उस warrant को execute कराके किसी भी इंसान को arrest करके लाने को कहा जाएगा उसको जो है लेकर आने की पूरी power है तो ये power में अगर कोई भी police officer इस्तमाल करता है उस warrant को execute कराने के लिए किसी व्यक्ति को arrest करने के लिए तो क्या करेगा वो notify the substance there of to the person to be arrested जिस व्यक्ति को arrest किया जा रहा है उसको जो भी warrant में लिखी हुए कारण है उनको वो बताएगा दूसरा show the warrant to the person to be arrested if so required अगर जिस व्यक्ति को arrest करने के लिए police officer गया है warrant लेकर वो व्यक्ति अगर कारण पूछता है मतलब causes पूछता है तो उसको और या फिर जो अगर वो warrant को देखना चाता है तो उसको वो warrant भी दिखाया जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका जो सही answer हो जाएगा option number D is the correct answer of this question ठीक A और B दोनों ही काम police officer को करने होंगे अगर आपने किसी से warrant मागा और आप court के officer है तो आपको क्या करना है उस warrant को जो है पूरी तरीके से show करना होगा 75 कहता है notification of substances of the warrant ठीक तो the police officer or the other person executing a warrant of arrest shall notify the substance thereof to the person to be arrested and if so required show him the warrant ठीक तो जो भी substance है किस basis पर उसको arrest करने आए है क्यों warrant आया है वो सारी जानकारी दी जाएगी और अगर वो मांग लेता है हमसे कि warrant दिखाओ क्या लिखर बेजाए कोट ने तो वो copy भी उसको दिखानी होती है अंडर section 77 of CRPC a warrant of arrest may be executed CRPC की धारा 77 के तहत गिरफतारी का warrant निस्पासित किया जा सकता है option A with the local jurisdiction of the court issuing warrant warrant जारी करने वाले नियाले के इस्थानी च्छित्रा अधिकार के भीतर at any place within the state राज्य के भीतर किसी भी इस्थान पर तीसरा at any place in इंडिया भारत के किसी भी इस्थान पर चौथा within the jurisdiction of district court जिला नियाले के छित्र अधिकार के भीतर अब यहाँ पर पूछ रहा है कि section 77 के according अगर किसी भी warrant को issue किया गया है तो उसका जो execution है ठीक किसी भी व्यक्ति को arrest करने का अधिकार है वो कहां पर किया जा सकता है विशाल एल एल बी please make the playlist of these classes विशाल बिटा पहली बार आप class करने आये हैं क्या कल मैंने खोल के भी दिखाया था कि आपकी free JLO classes की series study IQ judiciary के YouTube channel पर बिल्कुल free of cost playlist में मिल जाएगी और आप वहां से जाकर JLO की यह सारी classes जब भी करना चाहें कर सकते हैं देखो यहां पर section 77 बताता है कि अगर किसी भी officer को warrant ले जाकर किसी विशाल आपकी को arrest करने की power दी गई है court के द्वारा तो वो विशाल उस warrant को all over India किसी भी इस्थान पर भारत के किसी भी इस्थान पर execute करा सकता है मतलब ऐसा नहीं होगा कि court ने issue किया है तो court का jurisdiction है उसी में arrest किया जाएगा देखो अगर व्यक्ति एक state केरला का व्यक्ति है suppose करिये या फिर आप माल लीजे UP का व्यक्ति है उसके against में कोई warrant आया है और वो जाकर गुजरात में या फिर असाम में रहने लगता है तो क्या अगर police officer उसको जो भी warrant execution का officer होगा उसको असाम में जाकर arrest नहीं कर पाएगा उसको पूरी power है कि वो जो है जहां पर भी चाहें वो असाम में पाया जाए चाहें वो गुजरात में पाया जाए कहीं पर भी all over India arrest कर सकता है clear where a warrant may be executed a warrant of arrest may be executed at any place in India section 77 यह question पूछ लिया जाता है where warrant may be executed ठीक तो कहां पर warrant को execute कराया जाता है यह किस section में लिखा गया है यह 77 की बात है और यह question आपके JLO के लिए most important question है clear तो यहां पर कह रहा है गिरफतारी का warrant भारत के किसी भी इस्तान पर निश्पासित किया जा सकता है option number C is the correct answer of this question moving ahead next question which one of the following groups of sections of CRPC deals with the proclamation and attachment limb लिखित में से CRPC की धाराओं में कौन सा समू उद्घोषण उद्घोषणा और कुर्की से संबंदित है section 80-85 82-86 82-90 82-86 82-85 82-86 82-82 से 90 और 80 से 86 किसकी बात कर रहा है बात कर रहा है किसकी हमारे proclamation and attachment of the property अभी मैंने समझाया था कि कब जो है आपका summons इसू किये जाएंगे कब उसको warrant में बदला जाएगा और कब उसको जो है proclamation and attachment की requirement होती है clear तो proclamation और attachment की अगर हम बात करें तो यह जो हमारा chapter number 6 है उसके part number C में fall करता है और proclaimed offender कैसे declare होगा और कैसे उसकी property की कुर्की की जाएगी यह जो है हमको कहां दे रह गया है 82 से लेकर 82 से लेकर ठीक 86 मतलब 86 तक यह सारी चीज़े हमको बताई गई है तो option number B जो है इसका बिलकुल सही जवाब है clear moving ahead next question पर आते है under which section of CRPC a person who is avoiding the execution of warrant may be proclaimed of abscondor ठीक क्या कह रहे है कि जो व्यक्ति निरंतरता से court के warrant को क्या कर रहा है warrant की अवहेलना कर रहा है और वहां से भागा हुआ है ठीक तो किस provision के according उस व्यक्ति को proclaimed abscondor मतलब भगोड़ा भगोड़ा घोसित कर दिया जाएगा CRPC के किस धारा के तहत एक व्यक्ति जो warrant को निस्पादन से बच रहा है उसे भगोड़ा घोसित किया जाता है किस section में किसी भी व्यक्ति को proclaimed offender proclaimed abscondor या फिर proclaimed offender declare किया जाएगा वो है कौन सा 81, 82, 83 या फिर 84 बताओ 81, 82, 83 या फिर 84 proclaimed offender किस में बनाया जाता है पहले summons होंगे summons में आप को सूचना दी गई आप नहीं आए फिर warrant होंगे warrant में police officer को arrest करके लाना था आप फिर जो है क्या हो गए फरार हो गए या फिर दुपके बैठे हुए हो कहीं पर मिल नहीं रहे हो authorities को उसके बाद आपको जो है क्या किया जाएगा आपको proclaimed offender declare कर दिया जाएगा ठीक तो वो proclaimed offender किस में declare किया जाता है वो हमारे section 82 of CRPC में धारा 82 में जो है declare किया जाता है तो option number B जो है इस question का बिल्कुल सही answer है एक बार 82 पढ़े लीजे important है section 82 of CRPC provides for the issue of proclamation in case where the court has reason to believe that the person has concealing himself or absconded in order to evaluate the execution of warrant issued against him तो यहाँ पर court का ये मानना होता है और court को जो है ये दिख रहा है कि जिस भी व्यक्ति के against में warrant issue किये गए है उस warrant को लेने से या फिर उससे छुपकर वो इसलिए भाग रहा है कि उसका गिरफतार करके court में नहीं लाया जाए तो इस case में जो है court क्या करती है ये मानती है कि जानवूच कर वो व्यक्ति ऐसा कर रहा है और उसको जो है क्या कर देगी proclaimed offender declare कर देगी तो option B, 82 is the most important section for the prelims prospective ठीक, next question पर आईए a proclamation under section 82 clause 1 required a person to appear must be published given ठीक, धारा 81 A के तहत एक उद्गोषना जिसमें किसी व्यक्ति को उपस्तित होने की आवस्चता होती है उसे निमलिखित देते हुए किस प्रकासित किया जाना, निमलिखित देते हुए प्रकासन किया जाना चाहिए option A, not less than 30 days time to be to the person concealed option B, not less than 10 days time to be person concealed not less than 20 days time to the person concealed not less than 50 days time to the person concealed अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझ लेना ठीक, पहले इस question को पढ़लो यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली क्या है, कि जैसे ही आपको proclaimed offender declare किया जाएगा तो उसका एक procedure होता है, ठीक, 3-4 तरीके से proclaimed offender declare किये जाते हैं सबसे पहले warrant जो होगा warrant को आपके घर के आगे चिपका दिया जाएगा, कि आप जो है क्या, इतनी बार quote के बुलाने पर भी जो है नहीं आए हैं, दूसरा आपका जो घर होगा तो उस घर की गली के बाहर यह सारी चीज़े लगा दी जाएंगी और आपका जो भी सहर है उसके main चौराई पर या newspaper में publication करा कर quote क्या करेगी, आपको newspaper publication के through या फिर जो आपका main चौराया होगा वहाँ पर ढोल नगाडे बजवा कर यह सूचना देगी कि वो जो यह फलाने सिंग के against warrant हैं और यह जो है अभी तक quote के सामने present नहीं हुए है तो इनको proclaimed offender declare किया जा रहा है clear हुई इतनी बात, दूसरा जो court होगा जिसने warrant issue किये है जो proclaimed offender क्या कहते है declare कर रहा है किसी व्यक्ति को उसके बाहर notice board पर भी यह चिपकाया जाता है ठीक तो सबसे पहले जो newspaper में publication कराई जाती है इसको हम चसपा भी बोलते हैं तो यह चसपा के through कराया जाता है या फिर आपके गली या फिर चौराय महले पर आपके जो है सारी चीजें चिपकवादी जाती है ठीक तो इसमें कितना time होता है इसमें जो है हमारा time होता है 30 days का जब से किसी भी व्यक्ति को proclaimed offender declare किया जाना है warrant के through तो उसको 30 दिन का public notice देकर हम कहेंगे बिलकुल सही जबाब है next question पर आते हैं एक बार इसको पढ़ लीजिये clause 1 को if any court has reason to believe whether after taking evidence or not that any person against whom a warrant has been issued by it has absconded or concealing himself so that such warrant cannot be executed ठीक तो यहाँ पर court का reason to believe क्या है court का ये मानना है कि जिस भी व्यक्ति के against में warrant issue किया गया है वो अपने आपको जान बूच कर चिपा रहा है या फिर उसका arrest नहीं हो जाए इस वज़े से वो warrant की अभेलना कर रहा है तो इस cases में क्या होगा इस cases में जो है court उसके against में उसको abscondor या फिर जो है proclaimed offender declare कर सकती है such court may publish a written proclamation required him to appear at the specified place and at specified time not less than 30 days इस दिन से जिस दिन court चाती है किसी भी इनसान को proclaimed offender declare करना और जब से उसको proclaimed offender माना जाएगा उससे 30 दिन पहले सारवजनिक तौर पर publication कराना होगा इस चीज़ का कि ये व्यक्ति जो है लगातार court के बुलाने पर नहीं आया है और 30 दिन में अगर उपस्तित नहीं होगा तो उसको जो है proclaimed offender माल लिया जाएगा clear हूई इतनी बात next question पर आते हैं a warrant of arrest and proclamation under section 82 of CRPC were issued simultaneously and later a consequential order of the attachment under section 83 was also issued what is the legality of these order क्या कह रहे हैं अगर CRPC की धारा 82 के तहत गिरफतारी warrant को और उद्गोशना एक साथ जारी किये गए और बाद में 83 के तहत कुर्की का परिणाम आदेश भी जारी किया गया तो इन आदेशों की क्या वैदता होगी option A all the orders are perfectly legal the order under section 82 is legal but order under section 83 is illegal option C the order under section 82 illegal and improper vitiate the consequential order of the attachment option number D none of the above is the correct answer सबसे पहले 82 में हम जो है उसका publication कराएंगे जो चीजे मैंने आपको बताई है ढोल लगाडे बजाकर नहीं उस पेपर में निकलवाकर और उसको 30 दिन का समय दिया जाएगा कि भाई 30 दिन में आप आ जाओ वनना आप प्रोक्लेम्ड ओफेंडर समाल लिया जाएगा और उसके बाद में उसकी जो भी प्रोपर्टी होगी उसकी कुरकी करा दी जाएगी क्या करा दी जाएगी कुरकी मतलब attachment करा दी जाएगी as per section number 83 of CRPC तो क्या एक साथ ये order दिये जा सकते हैं या फिर अलग-अलग ये order दिये जा सकते हैं ये question आपसे यहाँ पर पूछा गया है ठीक तो order under section 82 is illegal and improper vitiate the consequential order of the attachment ठीक option C जो है क्या होगा option C is the correct answer of this question option C नहीं होगा इसका answer बिटा option A होगा इसका answer क्या कि दोनों ही order जो है valid रहेंगे अब इसका मैं आपको justification समझा देता हूँ option A इसका सही जबाब होगा कि अगर 82 में किसी भी व्यक्ति को proclaimed offender declare कर दिया और उसके बाद 83 में उसकी property को attach कर दिया ठीक तो ये दोनों ही court के आदेश जो है क्या रहने वाले हैं valid रहने वाले हैं ठीक क्या रहेंगे बेटा valid रहेंगे ये दोनों order क्यूं valid रहेंगे क्यों कि court के पास power है कि किसी भी इंसान को proclaimed offender plus उसकी जो property का attachment है ठीक property का attachment है वो एक ही आदेश में जारी किया जा सकता है या फिर इनके लिए दो आदेश पारित किये जाते हैं clear तो option number A is the correct answer of this question सभी आदेश पूरे तरह से वैदानिक माने जाएंगे तो यहाँ पर ठीक कर लीजिए option A जो है क्या होगा इसका सही answer होगा जो लोग telegram से PDF उठाएंगे वो इस question को JLO में भी गलत करके आएंगे क्योंकि option यहाँ पर C मेरे से type हो गया है option A is the correct answer of this question clear बहुत अच्छे सभी ने बिलकुल सही answer दिया है next question attachment of land paying revenue to the state government of a person absconding shall be made by taking possession by appointment of receiver through the collector of the district where the land is situated by any other means deemed fit ठीक फरार व्यक्ति की राज सरकार को राज सुदेने वाली भूमी की कुर्की की जाएगी कब जा करके एक receiver ने उक्त करके किसी जिले के collector के माध्यम से जहाँ भूम इस्तित है उपयुक्त समझे गए किसी भी अन्यमाध्यम से किसकी बात कर रहा है ऐसी property जिसका attachment किया जा चुका है proclaimed offender की property को तो उसका जो भी tax होगा या revenue होगा उसको क्या किसके थ्रू जो है लिया जाएगा abscondor व्यक्ति की property के थ्रू किसके थ्रू collect कराये जाएगा ये question आपसे यहाँ पर पूछा गया है बताएं फटापट से इसके लिए यहाँ पर आपका through the collector of the district where the land is situated जिस जिले में जो collector है जहाँ पर वो भू में situated है उसकी निगरानी में ये सारी चीज़ें की जाएगी और उसी के थ्रू जो है land revenue collect किया जाएगा कुर्कुही property का तो option number C जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है clear moving ahead next question पर आओ under which section of CRPC and order of attachment of property person absconding may be passed at any time after the issue of proclamation CRPC की किस धारा के तहत उद्गोषना जारी होने के बाद किसी भी समय फरार व्यक्ति की संपत्ति का कुर्की का आदेश पारित किया जा सकता है 83, 82, 84 या 85 ठीक अगर किसी के against proclaimed offender को declare कर दिया गया है 82 के provisions को follow करके और उसका अगर property को attach किया जाना है तो कितने दिन बाद वो attachment की जा सकती है और किस section के according की जा सकती है तो इसका जो सही answer है वो है option number 83 और 83, 83 हमें बताता है कि 82 में हमने किसी भी इंसान को proclaimed offender declare कर दिया उसके बाद उस proclaimed offender की property को हम जो है attach कर लेंगे 83 के तहत उसकी property को attach कर लेंगे और ये attachment जो है किसी भी time जैसे ही कोई इंसान proclaimed offender बना उसके किसी भी time पर पूरी तरीके से ली जा सकती है ठीक तो 83 A option जो है इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा clear चलो आगे चलते हैं next question पर अंडर section 83 clause 1 sub clause A of the criminal procedure code the court may order दंड सहता की धारा 83 एक A के तहत नियाले आदेश दे सकता है option नंबर A proclamation for the person absconding before the attaching property attachment of the property person absconding after the proclamation proclamation and attachment simultaneously proclamation and attachment by separate order ठीक संपत्थि कुर्क करने से पहले के संपत्ति की कुर्की उद्गोषना की कुर्की एक साथ अलग-अलग आदेश उद्गोषना और कुर्की करके बताइए फटाफट से 83 most important है 82 से और 83 से JLO में आपको direct question चिपका हुआ मिलने वाला है as it is question ये जो है आपको direct चिपका हुआ मिलेगा तो इसका जो सही answer है वो है option number C proclamation और attachment को simultaneously एक साथ भी जो है क्या order किया जा सकता है और court चाहे तो इनके separate separate order भी दे सकती है पहले P.O. declare कर दे किसी भी इनसान को 82 clause एक में और दूसरा 83 clause one के according उसको जो है उसकी property को attachment कर दे या तो दो order से ये चीज़े की जा सकती है या फिर दोनों को एक ही आदेश में quote क्या कर सकती है पारित कर सकती है तो option number जो है C जो है सही answer हो जाएगा moving ahead next question पर a proclaimed person whose property has been attached can claim the property or the sale proceeding appearance within ठीक एक घोसित व्यक्ति जिसकी संपत्ती कुर्क की गई है उपस्तित होने संपत्ती या विक्री आये का दावा कर सकता है ठीक option A 6 महीने के वीतर 2 साल के अंदर 3 साल के अंदर या फिर 1 वर्स के अंदर 6 months, 2 years, 3 years या फिर 1 year अब देखो यहाँ पर situation कौन सी आ गई यहाँ पर अगर किसी भी व्यक्ति की property को court ने attach कर दिया है ठीक proclaimed offender बनने के बाद में और उस व्यक्ति को बाद में पता लगता है कि मेरी property attach हो गई है तो उसको कितने दिन के अंदर court में आकर ये बात accept करनी होगी कि भाई मैं आ गया मेरी property को sale मत करो और कव तक court उसकी property को sale नहीं करेगी ये चीज़ आप से यहाँ पर पूछी जा रही है तो उस व्यक्ति का अधिकार होता है कि वो within two years दो साल के अंदर आकर के अपनी जो भी property उसकी court की गई है या फिर जिसको attach किया गया है उसको आकर जो है court के सामने दो साल में वो present होकर उस property को sale होने से बचा सकता है ठीक तो option भी जो है क्या हो जाएगा इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा clear आज हम जो है 90 से आगे start करेंगे और बाकी सारे sections को आगे cover करते हुए चलेंगे CRPC में अभी section 90 तक के जितने भी detailed provisions थे वो मैं आपके साथ discuss कर चुका हूँ आज हम lecture number 5 पर हैं और discussion करने वाले हैं 90 से section number 90 से आगे के provision इस से पहले मैंने आपकी 4 classes conduct की हैं जहां पर section 90 तक की detail चीज़े आपको पढ़ा दी हैं सबसे important part जो था वो था हमारा इसमें 41 से लेकर 60 दूसरा हमें देखने को मिलता है जो हमारा section 25 से लेकर 30 तक है वहां से भी बहुत जादा question JLO में बनते हैं उसके बाद summons warrant और commissions जो issue होते हैं उसके respect में जितने भी procedure हैं वो हमने देखा उस पर बहुत जादा important question बनते हैं आगे चलते हैं start करते हैं आज के class को देखो सबसे पहले एक बहतरी news दे देता हूं study IQ judiciary की निशी गुपता ने UP जुडीशी का secure किया है अब मैं आपके लिए JLO की free classes चला रहा हूं और इन free classes में आप बिलकुल भी tension मत लीजिए आपको भी यही कारणावा करके दिखाना है जिस दिन RJS के JLO का मतलब राजस्थान JLO का result आएगा मुझे अपनी ही class से first ranker चाहिए और बस यही मेरी गुर्दक्षना होगी कि आप JLO में first rank को secure कर सकें clear moving ahead अब यहाँ पर एक important बात कि अगर आप मुझे connect होना चाते हैं और जो भी हमने CRPC 1973 की इस मेराथन class में पढ़ा है वो सारा content अगर मुझे प्राप्त करना चाते हैं तो आपको अपूर शर्मा official इस telegram group पर मुझे connect करना है यहाँ पर आप मुझे कोई भी जानकारी ले सकते हैं और CRPC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की हैं वो सारा content अपूर शर्मा official इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा और अपूर शर्मा 252 अपूर शर्मा official आप telegram पर जाकर सर्च कीजेगा आपको मेरा group मिल जाएगा इस group में आपको daily basis पर जो है MCQ practices कराता हूँ जो के judiciary के और APO के perspective से बहुत ज़्यादा important है plus इसमें मैं आपको current affairs चाहें वो legal current affairs हूँ या फिर आपके general current affairs हूँ या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं चाहें तो freshers के लिए या फिर जो है आपके advocate जो के experience advocate वाली है उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती है तो आप मुझसे यहाँ पर connect हो कर आज का सारा content घटा कर सकते हैं अब एक important बात कि अगर आप study IQ judiciary के life foundation batch 7 को join करना चाते हैं जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी है और इसमें admission लेने की 9 October last date है तो यह हमारा comprehensive plan है जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी वो भी 12 महिने में यह पूरा batch live रहेगा और live classes में आप अपने teacherों से बात करके discussion करके अपने सारे doubts को solve कर सकते हैं अगर आप इस batch में admission लेना चाते हैं तो आपको APU का code use करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं admission लेने का क्या procedure होता है वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले आपको जो है Google पर जाना है और Google पर जाकर search करना होगा study IQ judiciary जैसे ही आप Google पर जाएंगे Google पर जाकर आप search कीजेगा phone से laptop से tap से या फिर जो है सारी चीजों से study IQ judiciary यहाँ पर जो है आपको search करना होगा जैसे ही आप study IQ judiciary को search करेंगे study IQ judiciary को search करेंगे हमारी original website पर जाएगा वहाँ पर आपको Life Foundation Batch 7 का comprehensive plan देखने को मिलता है 40,000 का ये batch है इसको आप मात्र 24,999 में 24 मंत की validity के साथ ले सकते हैं Buy Now के option पर जब आप जाते हैं तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के 3 अक्षर का एक promo code डालना होता है चाहें आप capital में डालें या small में डालें A, P और U मेरे नाम के 3 अक्षर आपको जो है APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे 24,999 में ये Life Foundation Batch आपको provide किया जाएगा 24 मंत की validity के साथ में इसके बाद Buy Now के option पर जाना होता है इतने सारे payments के option आते हैं जैसे ही आप जो है इन में से किसी भी माद्यम का payment करेंगे आपको Life Foundation Batch 7 में admission मिल जाएगा और ऐसे ही Study IQ के जो है हर मन्त में एक Life Foundation Batch launch होता है अगर आप भविस्च में या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई वेन भविस्च में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रहा हो तो आप जो है मुझसे मेरे टेलीग्राम गुरूप पर या फिर इंस्टाग्राम पर message करके इन batches की जानकारी ले सकते हैं हो सकता है कुछ बच्चे इस वीडियो को आज से दो या तीन महीने बाद देखें तो उनके लिए भी study IQ के पास life foundation batch है जो बच्चे law colleges में हैं उनके लिए भी आपके जो है दो या तीन साल के program बनाए गए हैं जिसमें आपको पूरा law दो या तीन साल में complete कराया जाता है mentorship भी मिलती है hand return notes भी मिलते हैं legal updates भी मिलते हैं और आप अपने college time से ही तयारी कर सकते हैं तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्यम से payment करके इस batch को join करेंगे तो आपको APU के code को लगाने से मतलब मेरे code को लगाने से ये batch 24,999 में 24 मंत की validity के साथ मिलेगा प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है that is called study IQ judiciary महापक ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा तो APU के code से 2-2 courses 2 साल की validity के लिए आपको मिल रहे हैं आज ही जाकर इसमें enroll करिए आज का पहला question स्टार्ट करते हैं ठीक वो मजाक था कि question नहीं कराऊंगा under which one of the following section of CRPC criminal procedure code 1973 summons to be produced a document issued to a person in whose possession they are अपराधिक प्रक्रिया सहता 1973 की निमलिखित मैं से किस धारा के तयाद दस्तावेज प्रस्तुती करने के लिए उस व्यक्ति को सम्मझ जारी किया जा सकता है जिसके पास है section 90, 95, 94 या 91 पूछ क्या रहा है पहले इस चीज को समझिए कि अगर किसी भी इनसान के पास कोई भी document है या फिर कोई भी दस्तावेज है और अगर court को ऐसा लगता है कि वो किसी भी trial के लिए या court में लाने के लिए important है तो जो है court क्या कर सकती है court उसको जो है एक second court उस व्यक्ति को सम्मझ भेज कर उन documents को produce करने के लिए compile कर सकती है ये बात हमारे किस section में लिखी हुई है फटाफट से मुझे बताए very good बाकी लोग answer क्यों नहीं कर रहे है बाकी लोगों को answer करने में दिक्कत क्या हो रही है देखिए ये बात कि कोई भी criminal process अब देखो इस जो है sections को लाने का basic purpose क्या था पहले एक बार इसको समझ लो और इससे 3-4 question और बनते हैं वो भी समझ लो सबसे पहले section 91 को लाने का ये important method है कि जो भी trial चल रहा है और trial में आपको पता है दो party होंगी एक होगा हमारा victim ठीक और एक होगा accused accused मतलब जिसके उपर charges लगे हैं कि उसने कोई भी crime किया है किसके against में victim के against में तो यहाँ पर ऐसी कोई चीज है जो victim और accused के trial में किसी भी इनसान का case को strong करती है ठीक है trial को उनको जीत दिलाने की तरफ ले जाती है या फिर ये fact पता करना है कि कुछ तथ्य ऐसे हैं जो कि किसी दूसरे के पास में अब क्या हुआ accused के पास suppose करिए कोई भी ऐसा document या फिर जो है कोई भी अधर चीज है जो इसने crime को commit करने के बाद किसी भी ex-person को दे रखी है तो क्या ex-person से वो document court मगवा सकती है तो court के पास section 91 के according ये सारी जो है power होती है कि trial से related किसी के पास भी कोई भी जो है क्या document पाया जा रहा है या फिर कोई अधर चीज पाई जा रही है तो उस व्यक्ति को भी section 91 में court क्या कर सकती है summons issue कर सकती है और summons issue करने के बाद में उस व्यक्ति से बोल सकती है कि भाई इस case से related जतने भी दस्तावेज हैं या documents है वो आप court में लाकर produce करिये ठीक और जिससे के इस fair trial को किया जा सके और trial को time bound manner में conclude किया जा सके ठीक तो option number D कौन सा उत्तर सही होगा D जो है क्या 91 is the correct answer of this question ठीक एक बार इसको पढ़ लेते हैं summons to produce a documents or things whenever any court and officer in charge to a police station consider that the produce to any documents or other things is necessary or desirable for purpose of any investigation inquiry or trial or other proceeding under this court or before such court officer and such court may issue a summons such officer in writing order to the person whose possession or the such document or things to believe to be required him attend and produce or to produce at the time and place stated in the summons or order ठीक समझ में कुछ नहीं आया होगा अब मैं इसको समझा देता हूँ यहीं से जो है आपके चार या पांच question बनते हैं किस-किस को write दिया जा रहा है हिंदी वाले ध्यान से सुनियेगा भूत ही important question है यहां से आपके चार-पांच question बन ही जाते है 91 से ठीक सबसे पहले heading से question बनता है ठीक और जो मैंने अभी आपको question कराया है वाला question तो बनता है बनता है अब यहां पर किस-किस को power दी गई है 91 में किसी भी court को मतलब कोई भी judicial magistrate हो चाहे हमारा second class का हो first class का हो cjm हो session judge हो assistant additional कोई भी हो ठीक दूसरा any officer in charge of the police station अब देखो यहां पर दो लोगों को power हो गई 91 में कि जो हमारा officer in charge of police station है और officer in charge of police station जो होगा उसके पास power है कि अगर उनको ऐसा लगता है कि कोई भी document या फिर कोई भी other thing किसी भी investigation के लिए inquiry के लिए और trial के लिए या फिर इस code में दी गई किसी भी other proceedings के लिए चार वर्ड यहां से निकल कर आ रहे है पहले कौन-कौन issue करेगा officer in charge of police station या फिर जो है कौन court मगवा सकती है चार वर्ड कौन-कौन से है चार वर्ड है investigation के लिए पहली class देखी होगी CRPC की investigation police करती है दूसरा inquiry के लिए inquiry judicial magistrates के द्वारा की जाती है ठीक तीसरा trial जब चल रहा होगा जब वो proceeding चल रही होगी उस समय ठीक है जब जब judicial magistrate ने charge framing कर दी है और दौनों parties अपने contention रख रही है उस time पर या फिर जो भी CRPC के अंदर other proceedings के लिए किसी भी documents की या other thing की requirement है तो ये लोग उस व्यक्ति को summons करेंगे और summons करने के बाद में वो सारे documents मगा लेंगे ठीक other proceedings under this court before such court officer and the court में issue a summons ठीक अब देखो वो सारे documents किसके आगे police officer के आगे या फिर जो है court के आगे मगाई जा सकते है लेकिन सबसे important बात क्या है कि summons issue करके मगाए जाएंगे clear तो ये वाला point आपका important है और इस question से आपके 91 से कम से कम 78 तरीके से question बनते हैं जो आपको मैंने सार्ट मैंने आपके सार्ट discuss किये हैं clear हो इतनी बात तो clause 1 इसका बहुत ज़्यादा important होता है ठीक ये 10 question 10 चीज़न जो बताई है इस मैं से ही 2 या 3 question JLO में as a test chip के हुए मिलने वाले है clear चलो आगे चलते हैं next question पर आईए फटा-फट से section 91 of code of criminal procedure does not applies to the complainant the witness the accused a person who is neither a complainant nor accused or a witness अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है कि दंड प्रक्रिया सहेता 1973 की धारा 91 लागू नहीं होती है सिकायत करता गवा आरोपी ऐसा व्यक्ति जो के ना तो सिकायत करता है ना ही आरोपी है और ना ही गवा है किस पर नहीं लगता है section 91 ये भी एक important question है ठीक देखो 91 से 93 से और 97 से हर एक exam में हम expect करते हैं कि question पूछा ही जाएगा और ये JLO के विल्कुल favorite question है इस बज़े से मैं 91 से मैंने आपको पूरा समझा दिया clause 1 अब ये वाला question और बनता है कि 91 की proceeding किस पर applicable नहीं होती है अच्छा does not applies to option D कहां से answer इसका सही हो गया 91 किसको summons कर रहा है अभी तो समझा है 91 उस व्यक्ति को जो है summons कर रहा है और summons करने के बाद कौन court और officer in charge of police station किसको ऐसे व्यक्तियों को जिनका जो इस case से सम्बंदित नहीं है जो उस crime जिसमें दोनों पार्टियां है उनसे related नहीं है और उनके पास कोई information है तो उसको वापस मगाए जाएगा तो option D कैसे सही हो जाएगा भाई जो व्यक्ति ना तो सिकायत करता है ना ROP है ना गवा है उसके लिए ही 91 बनाए कि इन सारे लोगों को summons करके क्या इन सारे लोगों को summons करके जिसका case से कोई भी जानकारी और relation नहीं है उसके पास कोई document है जो के case में help कर सकता है उसके पास कोई other content या material है जो उसको help कर सकता है उनी से तो मगवाना है तो ये तो सही answer है यहां से पूछ रहा है किस पर apply नहीं होगा ये बात आप से पूछी जा रही है क्या कि रहे है इतना bad answer दो दिन की छुटी थी तो पढ़ना भूल गए क्या छुटी में सारे लोग पढ़ना भूल गए इसका जो सही answer है कि section 91 जो है accused पर नहीं लगेगा क्योंकि अपने against में कोई भी accused क्या नहीं कर सकता अपने against में ही गवाही नहीं दे सकता इसी वज़े से जो natural justice का principle है हमारा CRPC का इसी वज़े से 91 जो है accused अपने ही against में कोई भी document और बाकी चीज़ें things को produce नहीं करेगा option number C जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है ठीक किस पर नहीं लगेगा धारा 91 जो है ROP पर नहीं लगती है clear self incarnation very good self incarnation हो जाता है यार इतनी बड़ी बड़ी blender करोगे तो तो चल गया काम ऐसे rank 1 आएगी क्या बताओ बहुत easy question था और अगर मैं इस explanation को नहीं समझा था उसके बाद ये question आप गलत करते हैं तो इतना दुख नहीं होता जतना अभी हो रहा सारी चीज़े बता दी फिर भी आप उसको गलत कर रहे हो ठीक option C का सही जबाब है आगे चलो next question पढ़ाओ whether any criminal court can impound any document produced before it yes, no, no civil court can impound option D with the consent of senior officer it can be impounded क्या कोई भी आप राधिक न्याल है अपने समख प्रस्तुत किसी भी दस्तावेज को जब्त कर सकती है हाँ, नहीं केवल civil court ही जब्त कर सकता है वरिष सर्दिकारी की सहमती से इसे जब्त किया जा सकता है क्या आंसर होगा जल्दी बताएं किसी भी whether any criminal court कोई भी criminal court किसी भी document को दस्तावेज को जब्त कर सकती है क्या और कर सकती है तो किस section में कर सकती है ये किस section में लिखा गया है CRPC के फटावट से बताओ civil court can impound सिर्फ civil court कर पाएगा criminal courts के पास power नहीं है criminal courts के पास power नहीं है कि वो किसी भी document को मगाए और अगर उसको लगता है कि ये document यहाँ पर important है तो उसको जब्त कर ले अपने पास में देखो criminal court as well as civil court दोनों court के पास ही power है कि ऐसा कोई document जो के उनके trial से related है चाहें वो civil trial चल रहा हो चाहें criminal trial चल रहा हो और उनको ऐसा लगता है कि ये document बहुत ही important है और इस document को अगर parties को दुबारा दे दिया गया तो ये जो है क्या parties इसको nest कर देंगी या फिर जो है वो document से ही पूरा trial depend करता है तो ऐसे conditions में किसके पास criminal court के पास power है कि वो जो है उसको जब्त कर सकती है ठीक तो कौन सा सही हो जाएगा option number A is the correct answer नमस्कार सुरेंद जी बिलकुल क्या क्या हाल है रक्षा बंदन कैसा रहा option number A power to impound document etc. produced any court if it is things fit impound any document or thing produced before it under the CRPC ठीक दस्तावेज आदी को जब्त करने की सकती का उत्पादन किया गया है कोई भी अदालत यद उचित समझे इस सहिता के तहत उसके समक्ष प्रस्तुत किसी भी जो है दस्तावेज या फिर किसी भी चीजों को जब्त कर सकती है यह हमारा basic principle है क्या basic principle है CRPC का और यह courts की power है जहां पर उनको ऐसा लगता है कि किसी भी चीज को क्या करना चाहिए किसी भी चीज को जब्त कर लेना चाहिए तो वो जब्त कर सकते हैं यह criminal courts की power होती है clear? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर आईए फटाफट से एक पर्शन हू इस रिक्वाइड मियरली तो प्रेड्यूस अ डॉकुमेंट तिंक्स अंडर सेक्शन नाइन टीवन और सी आर्पीसी एक व्यक्ति जिसे सी आर्पीसी की धारा एक क्यानवय के तहत केवल एक ही एक दस्तावेज चीज प्रस्तुत करना आवज सक है option A has attained a personally to produce the document or things option B can cause the document things to be produced in the code option C either attained personally or cause the document thing produced in the code option D only A not B and C दस्तावेज प्रस्तुत दस्तावेज वस्त प्रस्तुत करने के लिए व्यक्तिकत रूप से उपस्तित होगा दस्तावेज चीज को नियायल है मैं प्रस्तुत करने का कारण बन सकता है option C या तो व्यक्तिकत रूप से उपस्तित हो या फिर दस्तावेज को अदालब पेस कर दे या फिर जो है केवल A, B और C सही जबाब नहीं है 91 में जब section number 91 CRPC में हमारे कोई भी court मतलब magistrate साब या फिर officer in charge of police station ठीक, officer in charge of police station क्या करने वाले हैं अगर किसी भी व्यक्ति को summons करके बोलते हैं कि जो उसके possession में documents है या फिर other material है उसको court में produce किया जाना है तो इस case में वो व्यक्ति चाहे तो personally आकर produce कर सकता है या फिर उन होंगे ये कंपलजन उस पर नहीं डाला जा सकता कि उसको जो है personally ही लाकर documents को produce करना है जब तक कि personal appearance हमारे summons में नहीं लिग दी गई है code के द्वारा ठीक, तो option क्या हो जाएगा either वो जो है personally ला सकता है खुद या फिर जो है किसी से जबाब दिया है, एक सेकंड रोखना है जड़ो चलो, अब ठीक है यह वायर अटक रही थी system गिर जाता है चलो, ठीक, option C जो है बिलकुल सही जबाब है फटावट से, अब आ रहा है न 91 क्यों important है कितने सारे हमने 91 के questions कर लिए ठीक और यह सारे questions आप से एक्जाम में पूछे जाएंगे या फिर इसी के explanation से या फिर इसके option से question बना कर आप से जेलो में पूछ लिया जाएगा moving ahead, next question पर आईए who can grant a warrant to search of a document, parcel or other thing in the custody of postal and the telegraphic authorities dark या telegraph प्रादिकरण की हिरासत में किसी भी दस्तावेच, parcel या अन्न किसी चीज को खोज के लिए warrant कौन दे सकता है option a district magistrate, option b chief judicial magistrate, option c both a and b, option d none of the above, जिला अधिकारी मुख नियायक magistrate, a और b उपरुक्त मैं से कोई नहीं, किसकी बात हो रही है documents की, वो सारे documents वो सारे parcel, या फिर other things, जो किसके हमारे postal authorities, मतलब किस पर postal authorities के पास है, या फिर telegraphic authorities के पास है, उनके लिए, उनके उन documents को अगर सर्च कराना है, तो कौन कौन से magistrate जो है, क्या कर सकते है कौन कौन से magistrate आपके order दे सकते है, ये question आपसे पूशा गया है, अब हिंदी वालों को साफ दिख रहा होगा, हिंदी वालों की हमेशा complaint आती है, कि sir आप हिंदी की side ही खड़े रहते हो, हम question नहीं पड़ पाते हैं, I hope अब आपको ये सारी चीज़ें साफ दिख रही होंगी very good प्रीती शर्मा, अगर इस question का answer किया जाए, तो option number C जो है, बिल्कुल सही answer होगा क्योंकि अगर document, parcel और other thing को सर्च करने की बात होती है, तो ये सिर्फ और सिर्फ हमारे कहां पर provide किया गया है, section 92 में, जहां पर district magistrate order कर सकते हैं, दूसरा chief judicial magistrate कर सकते हैं judicial magistrate कर सकते हैं और high court judges भी जो है से, ये question आपका बनेगा 5-6 तरीके से पूछा जाता है लेकिन यहां पर याद रखना, 92 कौन सा section है, 92 में किसी भी document को, ठीक, किसको दस्तावेज को, या फिर parcel को, या फिर अन्न ऐसी चीज, जो के किसके पास है, postal और telegraphic authorities के पास है, उसकी अगर search किया जाना है, तो उसका warrant पहले issue कराये जाएगा, जिसकी power किसके पास होगी, district magistrate CJM, judicial magistrate और high court के पास, कि वो क्या कर सकते हैं इन सारे लोगों को पूरी जो है, जानकारी दे सकते है, clear, तो एक बार 93 पर पढ़ लीजिए, कौन-कौन से magistrate है, the person to whom such the person to whom such warrant is directed search or inspect, दो word use की गए है, कभी-कभी आप से inspect word के उपर भी question पूछ लेता है, important है in accordance with the search warrant a search warrant shall not be issued searching a document parcel other things in the custody of a postal or telegraphic authority by a magistrate other than the district magistrate or the chief judicial magistrate, ठीक तो यहाँ पर इसका जो answer हो जाएगा, वो हो जाएगा option number C, option C जो है, इसका बिल्कुल सही जबाब है, clear option C, के district magistrate और chief judicial magistrate, ऐसी सारी चीजों का नियाए खिरासत का order कर सकते हैं वो मतलब postal authorities के पास जो भी चीजे हैं, उनकी तलासी ले सकते हैं clear हुई इतनी बत, आगे चलते हैं next question पर, 92 section 92 of CRPC lays down the procedure of produce of document in the custody of the postal and the telegraphic authority, produce of document in the custody of any person other than the accused, produce of document in the custody of an accused person, all of the above, CRPC की धारा बहानवे, किसके लिए प्रक्रिया निर्धारित करता है, दस्तावेज या उत्पादन डाक या telegraphic प्रादिकरण की हिरासत, दस्तावेज या उत्पादन आरोपी के अलावा, किसी अन्य व्यक्ति की हिरासत में, दस्तावेज या उत्पादन एक व्यक्ति की हिरासत में, ठीक, बताएं फटाफट से, अभी अभी हमने किया है, ज्यादा दिमार्क लगाने की जरूरत नहीं है, production of our documents or things in the custody of the postal and the telegraphic authority, कौन-कौन, दो magistrate empowered है, या तो DM का आदेश लेना पड़ेगा, या CGM का आदेश लेना पड़ेगा, याद रखिएगा, 92 में ये question पूछ लिया जाता है, DM और CGM वाला जो मैंने इससे पहले आपको solve कराया है, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही जवाब सबने दिया है, मज़ा आ रहा है, ये वाला बहुत boring area है CRPC का, 90 से लेकर 97 तक, ठीक, और उसके बाद एक और boring area आता है, उससे कभी question नहीं आते, लेकिन फिर उसके बाद 106 से आपकी interesting होती जाती है CRPC, और आपको और ज़्यादा मज़ा आएगा CRPC को, अब आगे जैसे जैसे चलते जाएंगे, क्योंकि अब तक सिर्फ हम क्या पढ़ रहे थे, अब तक हम rights पढ़ रहे हैं और duties पढ़ रहे हैं, जो जो हैं, और courts के क्या-क्या power हैं उसको, अब हम procedure की तरफ जो है, धीरे-धीरे बढ़ना start करेंगे, हम पहले maintenance के उपर चलेंगे, maintenance का concept बहुत ही अच्छा है, और maintenance के तीन section है, chapter number 9 आपको बहुत ज़्यादा important questions बताता है, उसके बाद हम आ जाएंगे किस पर, हमारे section 154 से लेके, 3, 210, 212 तक सारी चीज़े important है, उसके बाद charge वाला chapter भी important है, charge के section भी बहुत ज़्यादा important है, और फिर यहां से हमारा 154 से start हो जाएगा main CRPC का procedure, जहां पर आपको हर एक चीज़ को एक एक करके समझना है, ठीक, और मैं समझाता भी जाऊंगा, और बताता भी जाऊंगा, clear 105 है किसना चौदरी 105 है, और 105 से question नहीं आते हैं, एक दो question आते हैं, वो मैं भी आपको करा दूँगा, ठीक, लेकिन 106 से लेकर 110 तक बहुत ज़्यादा important है, और इसमें क्या-क्या पूशा जाता है, उसको भी एक trick से याद करा दूँगा, कभी 105 से लेकर 110 तक के question, आपके 106 से लेकर 110 तक के, कभी भी गलत नहीं होंगे, clear? चालो, आगे चलते हैं, फटा-फट से आए जल्दी, next question पर, next question है हमारा, under waste section of CRPC, search warrant is issued, बता सकते हैं आप लोग, बहुत ही easy question है, CRPC के किस धारा के तैट, search warrant issue किया जाता है, search warrant, RGS की notification कब कर सकते हैं, अन्सू त्यागी, बताऊंगा, search warrant किसमे issue, अन्सू जी, RGS का notification, next month expected है, त्यारी करनी है, तो study IQ judiciary का, live foundation batch 5 स्टार्ट हो रहा है, इसकी classes हमारी जो है, 4th of September से स्टार्ट हो रही हैं, इसको आप join कर सकते हैं, RGS की preparation इसमें फूरी कराई जाएगी, ठीक, तो अगर मैं बात करूँ, search warrant issue करने की, तो बहुत भी important, बस इससे इतने question बनता है, कि ये किसमें लिखा हुआ है, section 93 में आपका लिखा हुआ है, ठीक, तो option B जो है, इसका बिलकुल सही जवाब है, moving ahead, next question पर आईए, फटावट से, who can issue a search warrant for produce things और document, दस्तावेज या चीजों के तलासी, warrant कौन जारी कर सकता है, अब देखो, search warrant 93 में दे रखा है, और इसको जो है, कौन जारी करेगा, ये वाली चीज आपसे पूछ रखी है, any court, superintendent of police, magistrate of first class, या फिर session court, ठीक, कोई भी नियाल है, police अधिकारी, cable प्रथम स्रेड़ी, magistrate, या फिर cable, सत्र नियाल है, 91, 92, 93, 94, 95, 96, ये छेओ section में, किस judicial magistrate की power कौन कौन सी है, या फिर इस section से related कौन से magistrate है, इस से related कौन से है, इस से related कौन से है, ये question आपके JLO में बहुत ज़्यादा पूछे जाएंगे, direct यहीं से exam चिपका हुआ मिलेगा, तो हर section के आगे, जो-जो हमारे क्या, जो-जो हमारी magistrate के नाम languages में दिये गए हैं, उनको bare act के starting heading में ही लिखकर highlight कर देना, जिससे के आपको वो सारी चीज़े याद रहे हैं, clear? चलो, जल्दी से बताओ, who can issue a search warrant for our documents or things, कौन issue कर सकता है, documents or things को, ठीक, तो अगर यहाँ पर आप देखोगे, कोई भी नियाले issue कर सकता है, clear? तो option number A is the correct answer of this question, चलिए, आगे आते हैं, next question पर, a declaration और for feature under section 95 of CRPC can be set aside by judicial magistrate issuing a search warrant, court of session, या फिर high court, अपकी CRPC की धारा 95 के तहत, जबत की घोषणा द्वारा अलग रखा जा सकता है, magistrate search button जारी करके, मुख्य नियाए दीस, या मुख्य मेट्रॉपॉलिंट, magistrate सत्र निया रहे है, या फिर उच्चे नियाल है, बताओ, किसकी पूछ रहा है, declaration of for feature under section 95 of CRPC, for feature, जो declaration का for feature कैसे कराया जा सकता है, या उसको कैसे set aside कराया जा सकता है, 95 section के according, किसके दोआरा किया जाएगा, magistrate जिसने issue किया है, warrant उसके दोआरा, या फिर chief judicial magistrate, metropolitan, chief metropolitan magistrate, हमारे CGM और CMM के दोआरा, या फिर so quote of section के दोआरा, या फिर high quote के दोआरा, ठीक, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, कि high quote के दोआरा, section 95 में power दी गई है, कि वो जितने भी for feature किये गए है, declaration किये गए है, उनको क्या कर सकते हैं, set aside कर सकते हैं, तो option number D is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आईए, फटाफट, which section of CRPC, which section of CRPC, okay, गलत हो गया, ठीक है, which section of CRPC resembles with the writ petition of heaviest corpus, CRPC की कौन सी धारा, बंदी प्रक्तिकरन, writ के मामडे से, जुलते मिलती है, या उससे related है, heaviest corpus की writ का concept, हमने कहां पर पढ़ा है, article 32, article 226 of Indian Constitution, article 32 में, अगर fundamental rights किसी के violet किये गए हैं, जो भी हमारे part 3rd में दिये गए हैं, तो part 3rd के rights को exercise कराने के लिए, हम Supreme Court को direct approach कर सकते हैं, और अगर high courts की बात है, तो 226 में हम high court के पास भी जा सकते हैं, जब किसी भी व्यक्ति को क्या किया गया है, illegally detained करके कहीं पर रखा गया है, उसका illegal arrest किया गया है, ठीक, तो heaviest corpus का जो है, क्या सबसे पहला सिद्दान्त हमें, CRPC में देखने को मिलता है, और इसी से जो है, original main constitution में आप कह सकते हैं, कि जब constitution बनाया गया, धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है, abolish होता जा रहा है, क्योंकि लोग अपने rights का protection, directly constitution के article 226 high court जाकर, या फिर जो है, article 32 के, article 32 of part 3 में जाकर, supreme court जाकर rate file कर देते हैं, clear, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, option number B is the correct answer of this question, most important question है, most important question है, जब मैं अपना पहला prelims देने गया था, एक कहानी सुनाता हूँ, दो मिनिट की, मैं अपना पहला prelims देने गया था, law pass out होने के बाद, तो इतनी सारी चीज़ें, इतने depth में नहीं पड़ी थी, तो rate का concept जो है, heaviest corpus का concept जो है, सिर्फ और सिर्फ constitution के perspective से ही पड़ा था, 32 और किसमे, 32 के साथ साथ, जो है किसमे, 226 में, अब question पूछ लिया गया, उसमें पहला ही question ये था, कि जो CRPC है, उसके according, मतलब rate का concept आपको कहा कहा पर देखने को मिलता है, मैंने गया rate का question, हम तो constitution के 32 और 226 में पढ़ते हैं, CRPC के sections में इसको क्यों दिया गया, मैंना question गलत है, तो मैंने उस question को कराई नहीं, मतलब negative marking थी paper में, तो मैंने उसको attempt नहीं करा, लेकिन फिर मैंने देखा कि CRPC बहार आके, मैंने का CRPC का ये question rate से कैसे पूछ लिया गया, को देखने को मिलता है, कि यहाँ पर, क्या है, यहाँ पर 97 में ये concept बताया गया है, clear, आगे चलते हैं, next question पर, 97 को एक बार आप पढ़ लीजेगा, वैसे इसमें इतना कुछ खास बताया गया नहीं है, और अब rate petition, 96 में जो है, कोई भी पावर का इस्तमाल यहाँ पर आपके लिए नहीं किया जाता, कोई भी इतना लंबे procedure में नहीं जाता, direct rate file करके, Supreme Court और High Court लोग चले जाते हैं, clear, चलो, आगे आते हैं, next question पर, the period of limitation for application to set aside the declaration of for feature, provided under 96 of CRPC, ठीक, अब यहाँ पर क्या कह रहा है, कि अगर हम किसी भी declaration का warrant का for feature कराना चाते हैं, तो उसका section 96 के according, क्या period of limitation होने वाला है, सबसे पहले, CRPC की धारा 96 के थैद जब्त की गई, गोशना को रद कराने के लिए, एक आवेदन के लिए, सीमा की आवदी कितनी होगी, option A, 2 months from the date of declaration, option B, 2 months from the date of publication of such declaration in the official gadget, option number C, 6 months from the date of declaration, option number D, option C, 30 days from the declaration, option number D, 6 months from the declaration, जल्दी से बताइए, 96 के respect में, आपसे एक question पूछा गया है, तो 96 के respect में ही, आपको इसका answer करना है, देखो, declaration for feature of declaration, कहाँ पर 95 में, कौन order करेगा, high quote order करेगा, ये 2 important question है, उसके बाद में, अगर इसके time period की बात की जाए, तो ये जो है, कबसे 2 महीने से, कबसे, 2 months from the date of publication, of such declaration in the official gadget, जिस दिन से, official gadget में, उस declaration को रखा गया है, उस दिन से, क्या माना जाएगा, उस दिन से, 2 महीने का समय होगा, कि आप जो है, 96 की power को exercise कराके, 96, 95 में, high quote से, उसको जो है, forfeit करा सकते हैं, clear, तो, तो आपका option number, B is the correct answer of this question, clear हुई इतनी बात, चलिए, आगे आईए, next question पर, B जो है, इसका बिल्कुल सही answer है, एक मिनट, कैसे हो रहा है, चलो, can a magistrate, can a magistrate, order a search of any place, in his presence, for a search warrant, he is empowered to issue a search warrant, ठीक, क्या कोई magistrate, अपनी उपस्तिती के, किसी इस्थान की तलासी, आदेश दे सकता है, जिसकी तलासी के लिए, उसे वारंट जारी करने का, अधिकार है, yes, under section 103, किसकी बात हो रही है, सर्च वारंट की आपकी बात हो रही है, कि सर्च वारंट इशू किये जा सकते हैं, या नहीं, देखो, 91 से लेकर, 95, 96 तक आपको देखने को मिलता है, कि हम summons करके क्या गर रहे हैं, summons और वारंट करके, किसी से document मगा रहे हैं, अब आगई सर्च वारंट की बात, तो ये बात हमारी कहां पर लिखी गई है, कि magistrate जो है, order कर सकते हैं, कि वो अपनी presence में, किसी भी चीज की सर्च वारंट को ले सकें, ये बात हमको, CRPC की धारा, 103 में देखने को मिलती है, तो option number A, जो है, इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा, clear, moving ahead, अब आईए, जल्दी से, इसको एक बार read कर लेते हैं, if a search warrant is issued, by the court, beyond its jurisdiction, the things, together with the list of seized items, have to be taken immediately to the court, under section 103, magistrate can direct a search, made in his presence, ठीक तो ऐसी सारी चीज हैं, जो की जुड़ी किसके, magistrate के द्वारा order की गई है, कि वो उसकी presence में, किसी भी जगा की, तलासी का आदेश देगा, और उस जगा पर, कोई भी ऐसी चीज पाई जाती है, तो उन सारी चीजों की, एक list बनाई जाएगी, magistrate के सामने ही, ठीक, तो option number, section 105, section 105A, 106, 104B, क्या गया है, दन्प्रगिया सहेता के, किस धारा में, ठेकेदार राज को परिभासित किया गया है, धारा 105, धारा 105A, धारा 106, धारा 104B, ठीक, contracting state का, जो हमारा definition है, वो कहाँ पर provide की गया है, एक बार किसी state judiciary में, पूछा गया था, लेकिन JLO में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मैंने फिर भी बना दिया है, 105A से अगर, contracting state का कोई question आता है, तो, ठीक, तो 105A में, contracting state की, ये सारी चीज़े हमको बताई गई है, और यहाँ पर एक और important चीज़, कि contracting state की definition क्या है, तो, इंडिया की territory से बाहर, ऐसा कोई भी area, जहाँ पर Indian government ने, और उसकी government ने, कोई भी contract किया हुआ है, तो, ऐसी चीज़ों के लिए, हम जो है, उसको contracting state बोलेंगे, और ये definition section 105 clause A में, हमको बताई गई है, तो, B is the correct answer, एक बार contracting state की definition आप पढ़ लो, जिससे आपको ये सारी चीज़ clear हो जाए, ठीक, in this chapter, unless the contact otherwise required, contracting state का मतलब क्या है, means, एक मिनट, हिंदी बाले भी पढ़ने मिचारे, हिंदी बाले बच्चे भी पढ़ लीजिए, फिर सिकायत करोगे, टेलिग्राम गुरुप्या के सार, हिंदी की साइड ही कड़े रहते हो, इधार आ जाता हूँ, ठीक है, contracting state means, any country or place, outside India, in respect of which, agreements have been made by a central government, with the government of such country, through our territory or otherwise, ठीक, तो, ऐसी सारी चीज़ है, जव हमारा Indian territory है, इंडिया का मैप नहीं बना, इंडिया का मैप भी बना लीजिए, चलिए, बहुत मुश्किल है बनाना, भाई, मेरे से नहीं बनेगा, शब्बोस करो, ये India है, ठीक, तो, इंडिया, इंडिया का मैप बहुत मुश्किल है बनाना, तो, ये इंडिया की territory के बाहर, अगर कोई भी जो है क्या कोई भी other area है और वहां की government से इंडिया की government ने contract कर रखा है ठीक तो ये क्या कहलाएंगी ये हमारी contracting states कहलाएंगी ठीक तो ये क्या होगा ये definition 105A में हमको बताई गई है तो option number B जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है clear हुई इतनी बात moving ahead अब आई ये next question पर under which section of criminal procedure court provision for security of keeping peace on conviction exist 108 106 109 और 111 ठीक दंड प्रकिया सहेता की किस धारा के अंतरगर्दोस सिक्थ पर सांती बनाई रखने की सुरक्षा का प्राभधान मौजूद है 108 106 109 या फिर 111 advocate रवी राजपूद best teacher विटा teacher कभी best नहीं होता है best होते हैं बच्चे और अगर मेरी पढ़ाई हुई चीज आपको समझ आ रही है और उससे आपका exam qualify हो रहा है और मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि जब भी कुछ बन जाओ तो एक बात याद रखना कि अगर कोई आपसे कोई question पूछे law से related या जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ constitution मैंने पढ़ा दिया है CRPC पढ़ा रहा हूँ इसके बाद CPC पढ़ाऊंगा तो जब भी कोई question पूछे और उस question का बिल्कुल सही जवाब दे पाओ तो उस व्यक्ति तक एक information जरूर पहुचाना कि जो आपने question पूछा है उसका जवाब मैंने अपूर सरकी classes से लिया था तो कभी भी teacher best नहीं होता है बच्चे best होते हैं और बच्चों का जो समझने का तरीका है या फिर जो मेरा समझाने का तरीका है वो आपको पूरी तरीके से समझ में आ रहा है तो यह हमारा coordination है कि मैं आपके लिए हो सकता है best हूँ और तो option number B ठीक option number B section 106 में ये सारी चीज़ बताई गई हैं अब देखो 106 से related जितने question बनते हैं अब आ जाओ 106 से लेकर 110 तक एक ही बार मैं सारे section समझा दे रहा हूँ और फिर हम उसके बाद इसके सारे questions को discuss करने वाले हैं clear तो सबसे पहले मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर समझाऊँगा उनको समझने की कोशिश कीजिएगा कि क्या-क्या 106 कहता है और 106 में क्या-क्या चीज़ें हमें जो है important लगती हैं तो सबसे पहले फटा-फटा हो यह मैंने एक slide त्यार की थी आपके लिए यह वाली देखो 106 से लेकर 110 तक बात करते हैं ऐसे लोगों के बारे में जिनसे security bond sign कराये जाएगा कि वो जो है peace को और किसको? peace को maintain करके रखेंगे और आगे किसी भी अराजिकता में नहीं पड़ेंगे ठीक तो 106 जो बात करता है वो बात करता है security for keeping the peace on conviction ठीक दूसरा बास 107 security for keeping the peace in other cases ठीक conviction के लिए एक security bond है यह किसके लिए है other cases के लिए security bond है तीसरा security for good behavior from a person dismantling the seditious matter वो सारे लोग जो के हमारे seditious matter में involved हैं उनसे security bond लिया जाएगा good behavior का ठीक उसके बाद 109 बात करता है किसकी security for good behavior from suspected person जितने भी suspected person है मतलब जितने भी संदिक्द व्यक्ति हैं उनसे क्या किया जाएगा उनसे security bond sign कराये जाएगा कि वो किसी भी जो है किसी भी चीज में indulge नहीं होंगे अगर उनको indulge पाया जाएगा तो security bond का breach होगा और उठा कर जेल में भेज दिया जाएगा और section 110 security for good behavior from the habitual offender, habitual offender का मतलब जो लगातार एक ही चतरे के offenses को repeatedly कर रहा है उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम habitual offender बोलते हैं तो ऐसे habitual offender से भी security bond को जो है sign कराया जाता है clear अब हिंगलेश वालों ने पढ़ लिया अब हिंदी वाले दो सिख्धी पर सांति बनाई रखने की सुरक्षा का bond हम सांति कराएंगे 106 में 107 में अन्य मामलों में सांति बराएं रखने की सुरक्षा का security bond 108 में 108 में देश द्रोही बात हैं फैलाने वाले व्यक्तियों के अच्छे विवार का सुरक्षा bond 109 संदिक्त व्यक्तियों के अच्छे विवार के लिए सुरक्षा bond और 110 अतन अपरादियों के अच्छे विवार के लिए सुरक्षा bond ठीक हिंदी थोड़ी टाइट है इस वाज़ पहले इस चीज को समझिए और इस चीज में कौन-कौन सी चीज है important है अभी मैं आपको इन सारे questions को ऐसे एक minute में solve करा दूँगा और जीवन में कभी 106 से लेकर 110 तक कोई भी question पूछा जाएगा तो गलत नहीं होने वाला है ठीक चलो अब आओ कि कैसे इसको अब यह पढ़ लिया English Hindi वालों ने अब उस अगले पेज पर जगा नहीं थी इस वैसे English English के लिख दी है हिंदी वाले भी अपने 106 को 107 को 108 को और 109 110 को खोल के रख लें और bear act को जो है क्या bear act को खोल लें यहां पर कुछ important चीजे बदा रहा हूं वो आपके exams में पूछी जाएंगी ठीक 106 बात करता है keeping for security for keeping the peace on conviction conviction के time पर हम जो है peace maintain करने का जो bond sign करा रहे हैं उसमें कौन सा magistrate bond sign कराएगा यह question आपसे पूछा जाएगा तो सबसे पहले आपको 106 के लिए पता होना चाहिए कि यह bond sign कराए जाएंगे यह जो है कौन से magistrate जो है कर सकते हैं कौन कौन से magistrate यहां पर sign कराएंगे यह bond कौन बताएगा सबसे पहले ऐसे ही 107 के bond की बात होगी तो इसका time period कितना है एक साल के लिए इसको sign कराया जाएगा यह कौन सा award होगा security for keeping in other cases ठीक और तीसरा यहां पर क्या होगा तीसरा आपको यहां पर बातों को फैला रहे हैं तो इसके लिए भी एक साल का bond sign कराया जाता है clear उसके बाद आता है security for good behavior in the suspicious persons ठीक suspicious persons पर जो है इनसे भी एक साल का bond sign कराया जाता है और इसके बाद आते हैं habitual offender तो habitual offender से भी है habitual offender से आपका 3 साल का bond बच्चा sign कराया जाएगा तो यह आप से सबसे पहले year पूछे जाते हैं ठीक के कौन सा bond जो है हमारा किस section का bond कितने years का होता है ये बात सबको समझ में आ गई इतनी चीज सबको समझ में आई हाँ ना कुछ तो बताओ एक point बताया भी 5 sections के बारे में कितना किस section में कितने साल तक का bond sign कराया जा सकता है ये maximum limit है इनकी minimum की बात मैं नहीं कर रहा हूँ ठीक अब दूसरा question क्या यहां से बनता है दूसरा question बच्चा बनता है कि कौन-कौन से magistrate यहां पर हमारे ये bond sign कराएंगे ठीक कौन-कौन से magistrate कराएंगे तो अब हम 106 से सुरू करते हैं 106 की अगर बात करें तो दो judicial magistrate होते हैं जो bond sign करा सकते हैं देखो 107, 108, 109 ठीक तीनो का सेम ही bond है ठीक कौन सा है तीनो का सेम ही bond है और किसके द्वारा ये अब 106 से start करिए 106 का जो bond होगा वो court of session ठीक है short में लिख दिया है court of session, cause of action में समझना इसके बाद में judicial magistrate first class ठीक ये दोनों magistrate क्या करेंगे 106 में किसी भी इंसान से क्या कर सकते हैं conviction के उपर peace को maintain करने के लिए security bond ले सकते हैं 107 में कौन सा होगा executive magistrate एक साल का bond sign करा सकता है ऐसे ही 108 की अगर बात करें तो यहां पे भी executive magistrate साब कराएंगे 109 की अगर बात करें तो यहां पे भी executive magistrate साब ही कराएंगे और जब मैं बात करू 110 की तो 110 में आपको देखने को मिलेगा कि executive magistrate ही जो है bond sign कराएगा लेकिन 3 साल की validity के लिए क्या 3 साल की validity के लिए executive magistrate ही bond sign कराने वाला है ठीक तो अब यहां पर 106 से 107 से 108 से 109 से 110 से आपके इस चार्ट से कम से कम 20 question गुमा फिराकर बनते हैं कितने बनते हैं 20 question गुमा फिराकर बनते हैं तो यह सारी चीज़ें याद कर लो कि अगर किसी के conviction पर security bond sign हो रहा है इस तरीके से याद करने का तरीका याद रखना कि अगर किसी के conviction पर security bond sign हो रहा है तो वो court of session के दौरा judicial magistrate के दौरा तीन साल के लिए कराया जाएगा एक line में इतनी सी बात लिख दो लिखो फटाफट से जल्दी लिखो अपने बेरेक्ट में अभी कि अगर 100 हिंदी वाले भी लिखो इंगलिस वाले भी 106 में अगर किसी भी convicted person से security bond sign किया जा रहा है तो वो court of session judicial magistrate के दौरा तीन साल तक जो है तीन साल का bond sign कराया जा सकता है ठीक दूसरे पर आजाएं फटाफट अगर किसी भी जो है क्या किसी भी other cases में security bond sign कराया जा रहा है तो वो धारा 107 के तहत executive magistrate के दौरा एक साल तक के लिए क्या किया सकता है sign कराया जा सकता है 108 ऐसे सारे person जो कि देशद्रो की बातों को इदर उदर फैला रहे हैं अगर उनसे security bond sign किया जा रहा है किस और यह security bond sign किसलिए किया जा रहे है कि वो peace को maintain करके रखेंगे और अपनी इन हरकोतों को दुबारा नहीं करेंगे ठीक तो executive magistrate एक साल के लिए कर सकता है उसके बाद अगर suspected persons हैं 109 में तो suspected persons के लिए executive magistrate एक साल का bond sign करा सकते हैं और 110 आता है कि habitual offender repeatedly काम करने वाला व्यक्ति से अगर bond sign कराना है तो executive magistrate कराएगा लेकि तीन साल के लिए कराएगा clear यह 5 sentence अपने 5 section के आगे लिख लो और आज के बाद यहां से बनने वाले 20 question चाहें जुडीश्री में हो किसी भी APO में आएं किसी भी JLO में आएं कभी गलत नहीं होंगे क्योंकि यहां से इतने सारे ही question बस पूछे जाते हैं अब फटाफट फट मिनट तक इससे जितने भी question बन रहे होंगे मैं आपसे कराता जाऊंगा ठीक 106 से लेकर 110 तक सारा समझ में आ गया देवी देवताएं तो मेरे को comment करके बता दो के हा सर यह चीज़ समझ गये इससे बाहर इनसे कुछ नहीं पूछा जाता आया clear हुआ बहुत अच्छे सबको समझ वे आ गया तो अब जो rapid fire round होगा उसमें कोई गलत तो नहीं होगा चालो अब फटाफट से start करते हैं अपने rapid fire round को और session को एक बार like कर दो अगर समझ में आ गया तो सारे लोग session को like कर दो फटाफट से कोई doubt नहीं 108 में अगर 108 से लिटर आए executive majesty एक साल के लिए कराएगा चिपका कर चले आना आयोग गलत कर देगा तो हम रिट पिटीशन फाइल कर देंगे क्योंकि लिखाई भी एरेक्ट में 108 में कोई भी doubt नहीं है ठीक चलो करो session को like फिर आप rapid fire round की ओर आईए और इससे related सारे question अब मेरे पास धडले से solve करने हैं ये कर लिया 106 वाला option number B is the correct answer of this question चलो next question पर आ जाते हैं फटाफट से under section 106 criminal procedure court which one of the following court has power to release the offender security for keeping peace and good behavior अपरादिक सहिता की धारा 106 के तैत निम लिखित में से किस नियाले को सांति बनाए रखने के और अच्छे विवार के लिए अपरादिक शुरक्षा पर रिहा करने की सकती है court of session या फिर magistrate first class appellate and revisional court all of the above नियाए शत्र नियाले प्रतम स्रेडी magistrate अपीले या फिर पुनरे पुनरीक्षण नियाले रिवीजिनल court इतना कठिन बढ़ है वाई ठीक और या फिर उपर उपर उपरक्षण में थे सभी देखो 106 में मैंने बताया court of session judicial magistrate first class और इसके अलावा अगर इनकी कोई भी appeal at court में appeal जाती है या फिर इनका revision किया जाता है रिवीजिनल court के पास तो इन सारे ही magistrate को क्या होता है अधिकार होता है कि वो क्या कर सकते हैं 106 का bond जो है 106 का bond क्या कर सकते हैं तीन साल के लिए sign करा सकते है clear और ये जितनी भी limits बताई है वो मैंने maximum limit बताई है कि इतने time के लिए ही maximum ये सारी चीज़े कराई जाएंगी moving ahead next question पर आईए फटाफट से what is the extent period of security under the section 106 अब तो इसको तो सभी बता देंगे जल्दी से बताईए option भी नहीं पढ़ने की जरूद है हिंदी वाले दारा 106 के तहत एक अदालत सुरक्षा की कितनी समय सिमा तक आदेस दे सकता है जल्दी से बताईए option पढ़ने की जरूद नह लगा होगे कि क्या मैंने बताए था तो सारी चीज़ें याद आने लगेंगी clear तो option number A is the correct answer वैसे revise करके तो जाना चाहिए revision is the key of success moving ahead 107 CRPC executive magistrate other person executive bond for keeping security not exceeding one year ठीक 107 की मैं executive magistrate कितनी अबदी तक का bond sign करा सकता है 107 में judicial magistrate एक बच्चे ने लिखा है कि सर आप समझाए और हमें समझ में ना ऐसा हो नहीं सकता result दे देना और अगर top rank कोई ले आया है ना आप में से सही बता रहा हूँ मजा ही आ जाएगा JLO में rank 1 ला कर दे दो यार कुछ नहीं चाहिए free classes हैं महत करके पढ़ा रहे हैं इतना ही दे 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 ना top 5 में अगर हमारी classes से कोई बच्चा होगा और दूसरी important बात बता दूँ JLO में अगर आपके जितने भी बच्चे मेरी classes से means qualify करेंगे उनका free mock interview में JLO का करवाँगा ठीक है अगर आप मैंसे कोई भी बच्चा JLO का prelims निकालेगा और उसका interview जब होगा ना तो free mock interviews में आपके conduct करवाँगा जिसके बाद आप rank secure कर पाऊगे ठीक है तो 107 के according एक साल के लिए कितना 107 के according एक साल के लिए क्या किया जा सकता है एक साल के लिए एक वर्स के लिए पूरी तरीके से एक वर्स के लिए bond sign कराया जा सकता है executive magistrate कर दो रहा if a person in respect to whom an order requires security made under section 106 or 117 of CRPC at a time such order is made undergoing a sentence of imprisonment the period of which such security is required shall commence on expiration of such sentence concurrently at no time on the date of determined by the court या कोई भी व्यक्त जिसके संबद में सुरक्षा की आवज सकता के आदे CRPC की धारा 106-117 के तहट दिया गया है जिस समय ऐसा आदेश दिया जाता है कारावास की सजा भूगत रहा है वह अवदी जिसके लिए ऐसी सुरक्षा की आवज सकता है शुरू होगी सजा समाप्ति पर संबर्ति रूप में किसी भी समय पर नहीं नियाले के द्वारा निर्धारित तिथी पर कब 106-117 की बात कर रहा है जब determined by court होगी on the date of determination of the court जब court ने determine किया है नियाले द्वारा निर्धारित तिथी पर ये चीज़े की जाएंगी तो option D is the correct answer of this option number D is the correct answer of this question typing error option number D जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है clear wait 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 expiration of such sentence ठीक तो बिल्कुल सही है option number A ही बिल्कुल सही होगा ठीक option A ठीक क्या है option number A on the expiration of such sentences ठीक option A सही है sorry for this wrong information ठीक मेरी गलती है option A is the correct answer चालो आगे आते हैं next question पर from which one of the following security of good behavior under section 108 the code of criminal procedure cannot be demanded ठीक वेगरेंड एंड अच्छे विवार के लिए सुरक्षा की मांग नहीं की जा सकती आवारा और संदिक व्यक्ति भी आदतन अप्राधिक सी किसी आप्राधिक आरोपी या फिर राश्ट्र द्रो या प्रिसार करने वाले व्यक्ति माइने रखते हैं बताईए फटा-फट बताएं person dismantling sedices matter 108 में क्या बताया था 108 में किसका security bond sign करा रहे थे जल्दी से बताईए किसका sign करा रहे थे 108 में हमने security bond sign कराया था किस व्यक्ति से हमारे जो option number D ऐसे सारे लोग जो के sedition फैला रहे थे जूटी अपवाएं फैला रहे थे देश के खिलाब देश के against तो वह सारे राजदरोग वाले आदमियों से हमने security bond sign कराया था option D is the correct answer of this question moving ahead next question पर आओ an executive magistrate can order to execute a bond security for good behavior from a suspected person for period not exceeding ठीक किस की बात कर रहे है अब बात कर रहा है executive magistrate किस से good behavior का bond signed करवा रहा है suspected person से suspected person का section number 109 109 में कितने साल तक executive magistrate bond sign करवाते हैं एक साल तक executive magistrate bond sign करवा सकते हैं तो option number one ठीक option one year option number one is the correct answer of this question moving ahead which one of the following section of CRPC provide as to the security of good behavior of habitual offender क्या कह रहा है अरे दोनों तरफ ही इंगलिस हिंदी वालों के लिए translate नहीं हो पाया यहां पर क्या आप मैं आपको बता जा रहा हूं habitual offender के बारे में कौन सा section है यह आपसे पूछा जा रहा है 110 109 108 या फिर none of the above ठीक तो यहां पर 110 क्या है 110 section में habitual offender की बात की गई है यह सही जबाब है which one of the following section has not enumerated in section 110 of CRPC which empowered an executive magistrate to require such person to sow cause why he should not be order a execute bond for his good behavior ठीक यहां पर का गह रहा है धारा 110 के अंतरगत नहीं गिना जा सकता जो एक कारेकारी magistrate को अधिकार देता है कि वह एक ऐसे व्यक्ति से यह है कारण मांगे कि उसके अच्छे विवार के लिए bond निस्पादन करने का आद इस क्यों नहीं दिया जाना चाहिए ठीक तो section 110 में एक exhaustive list दी गई है laws की जहां पर जो है executive magistrate तीन साल के bond sign कराएगा तो उसमें कौन सा matter नहीं आता है जल्दी से बताओ ड्रक्स है हमारा foreign exchange act है untouchability of offender act है लेकिन डौरी provision act नहीं है ठीक दहेज निशेद अधिनियम 1961 में executive magistrate को पावर नहीं है कि वह 110 की पावर को इस्तमाल करते हुए तीन साल का bond sign करा लेगा ठीक इसकी एक exhaustive list है वो कौन-कौन सी है सबसे पहला है drug and cosmetic act मतलब कुछ और है foreign exchange regulation act the employee provident fund EPFO वाला उसके बाद the prevention of the adulteration act 1958 the essential community act the untouchability of ender act the custom act 1962 the foreign act 1946 तो इनके respect में तो यहाँ पर किसका नाम नहीं है दहेज प्रथा का नाम नहीं है ठीक वो जो है क्या होगा हमारा सही answer होगा इनसे भी एस तरीके का question आपसे पूछ लिये जाता है तो एक बार इनकी जो list यहाँ पर मैंने दे दी है इन सारे जो है क्या 6 चीजों के नाम याद कर लेना दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ ये हैं इन पर जो है क्या executive magistrate के पास power है कि तीन साल का bond sign करा लेगा लेकिन आपका जो option number b dory provision act 1961 के according नहीं करा सकता है clear moving है next question पर which one of the following magistrate can order the habitual offender of robbery और house breaking to execute a bond without surety कौन कराएगा इन मैंसे judicial magistrate second class, judicial magistrate first class, executive magistrate any of this, निम लिखित मैंसे कौन सा magistrate डखेती या घर तोड़ने तोड़ फोर करने वाले अतदन अपरादियों को जमान के साथ या उसके बिना bond के निस्पादित करने का आदिश दे सकता है नियाएग magistrate, दुतिय सेड़ी magistrate, प्र जो robbery, house breaking, इसकी भी 110 में exhaustive list है, तो 110 की ये सारे offenses की list पढ़ लेना और 110 का जब भी नाम आता है तो executive magistrate ही bond sign कराते हैं, कारेकारी magistrate और कितने 3 साल के लिए, 3 वर्स के लिए ये करा सकते हैं, ठीक तो इस list से भी जो है आपके question बन जाते हैं, तो इसको भी आप एक बार seriously read करके जाएगा, clear, आज जो है section number 125 से लेकर 153 तक के सारे important mcq format में हर एक चीज ठीक, अब देखो को मैंने आपको सारी चीज़े करा दी थी, जहाँ पर हमने जो है bail bond और security bond की सारी चीज़े पढ़ ली, और अब हम जो है start करने वाले हैं, हमारा क्या chapter number 9, ठीक, chapter number 9 में maintenance बताया गया है कि कब-कब maintenance दिया जाएगा और maintenance के provision CRPC पर कब applicable होते हैं, ठीक, तो आज हम 125 से लेकर 128 के बीज में बहुत सारे important question बनते हैं, prelims prospective से उनको cover करने वाले हैं, और दूसरी सबसे important बात कि इसके बाद में 129 से लेकर 153 तक के कुछ important question और बनते हैं, जहाँ पर 133 new sense question बनता है, हम हमारा उसके बाद आप देख सकते हो कि इसके बाद में हमारा 144, 145 से question पूछे जाते हैं, प्लस हमारा 129 से भी question पूछा जाता है, तो इन सारे sections पर हम सारी चीज़ें आज discuss करने वाले हैं, let's start with the class, पहला question आपके screens पर, an order pass under section 125 of CRPC, can be challenged by the unsuccessful party by filing a revision, option A, only before the chief judicial minister, only before the session judge, only before the high quote, either before the session judge, or either before the high quote, question पूछने की कोशिश कर रहा है, कि एक order जहां पर, अच्छा, inside delete कर दिया, कोई बात नहीं, तो फिर आप यहां पर आजाओ, टेलिग्राम पर, बहुत अच्छे, ऐसे ही लोग dedication के साथ rank holder होते हैं, जो paper आते ही, अपने social media से connect नहीं करते, तो वो सारे लो तो टेलिग्राम गुरूप होगा, टेलिग्राम educational पर prospective के लिए यूज करिए, ठीक, तो वहां पर आप मुझसे connect हो सकते हैं, देखो, सबसे बड़ी बात यहां पर question पूछा जा रहा है, कि अगर हम धारा 125 CRPC की बात करें, तो जो भी हमारे maintenance को हारने वाली party है, आपके पढ़ाने का तरीका बहुत ही शानदार है, ठैंक यू, very good evening, यार अब class शुरू कर लें, धन्यवाद, राधे जी आपने बताया मेरा पढ़ाने का तरीका जो है आपको अच्छा लगता है, उसके लिए शुक्रिया, और अब class को start कर लें, फिर रह जाएंगे question क्योंकि question आप से पूछा है कि अगर CRPC 125 के तहत, दो पार्टिया होंगी, सबसे पहले 125 बात किसकी करता है, इसको समझ लो, 125 बात करता है maintenance देने की, अब इसमें wife के दोरा husband को, और husband के दोरा wife दोनों को ही maintenance दिया जा सकता है, maintenance का concept हमारा लिया गया है, personal loss के basis पर, जहाँ पर शादी के जाने के बाद husband की responsibility है, कि अगर उसकी wife अपने आपको maintain नहीं कर पा रही है, तो वो अपने husband से maintenance ले सकती है, लेकिन ये secular provision है, और इसी वज़े से हमें देखने को मिलता है, कि यहाँ पर आप जब 125 या chapter 9 CRPC की बात करते हैं, तो ये जो है हमारे हर एक respect में, मतलब हर एक religion के respect म applicable होता है, तो सबसे पहला question आपसे JLO में ये पूछा जा सकता है, कि chapter 9 जो है किसके बारे में बात करता है, तो ये maintenance के बारे में बात करता है, और maintenance जो है every citizen of India, मतलब किसी भी धर्म का कोई भी आदमी हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो शिक हो, चाहे वो इशाई हो, या फिर फिर वो जो है क्या Muslim हो, ठीक चारो ही धर्म, या फिर other धर्म के लोग क्या कर सकते हैं, इस maintenance में claim कर सकते हैं, यहाँ पर maintenance किस किस की बात की गई है, देखिए, यहाँ पर अगर जो, अब देखो यहाँ पर एक word यूज किया है, unable to maintain himself or herself, इसका मतलब बहुती ज़्यादा important हो जाता है, यहाँ पर बताने की बात कर रहे हैं, कि अगर husband अपने आपको unable है, maintain करने के लिए, और उसकी wife नौकरी है, और वो नौकरी से क्या करती है, नौकरी से अच्छी खासी income कर पाती है, तो husband अपनी wife से क्या करेगा, डवलू से maintenance मांग सकता है, दूसरी बात, अगर wife unable to maintain है, तो वो अपने husband से maintenance मांग सकती है, और तीसरी बात के इसमें, जितने भी बच्चे होंगे, वो भी जो है, क्या कर सकते हैं, अपने parents से maintenance मांग सकते हैं, चाहे वो illegitimate बच्चे हों, चाहे वो legitimate बच्चे हों, clear, और यहाँ पर आज हमने honorable supreme court का सुबह एक important judgment discuss किया था, यहा कर सकता है, अपने father और mother दोनों से ही maintenance मांग सकता है, honorable supreme court of India की three judges bench ने कल ही यह जो है, एक landmark judgment दिया है, और उसका अगर आपको citation चाहिए, तो सुबह के वीडियो से ले लेना, recent अब यह पूछा जाने लगेगा, ठीक, तो यहाँ पर, अब किस कि husband wife एक दूसरे से, बच्चों क maintain करने की जिम्मेदारी है, बच्चे चाहिए legitimate हो, चाहिए legitimate हो, father mother को जो है क्या, अगर father mother अपने आपको क्या नहीं कर पा रहे है, maintain नहीं कर पा रहे है, तो क्या करना होगा, उनको maintenance देना होगा, और यह maintenance कब तक दिया जाएगा, यह maintenance 18 साल की उम्र तक दिया जाएगा, लेक आने के लिए capable नहीं हो जाता, वो क्या कर सकता है, maintenance को claim कर सकता है, तो हमेशा आगर आप बात करें, maintenance के suit की, तो इसमें आपको दो पार्टियां देखने को मिलेंगी, एक होगा जो maintenance मांग रहा होगा, दूसरा होगा, जिसको maintenance देना होगा, तो 125 में इतने सारे points हम को बताए वो summons cases की तरह इसको कराया जाएगा, तो जब हम 125 का order किसी भी party के against में आया है, और वो party ये चाती है, कि जो उसके against में order आया है, उसको वो जो है challenge करना चाती है, through the revision, तो वो किस court में challenge कर सकती है, ये question आपके यहाँ पर पूछा गया है, अब इसका answer करिए, चार courts दिये गए only before the chief judicial magistrate, only before the session judge, before the high court, या फिर other session judge and the high court, ठीक, 125 में मैंने ये सारी बाते बताई हैं, ये सारी बाते आपके exam point of view से बहुत जादा important हैं, और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, कि 125 में other भी चीज़ें दे रखी हैं, 125 की, ठीक, तो पहले इस question का answer करिए, फिर इसके बाद दूसरे question पर चलेंगे, तो उसको दूसरे perspective से समझेंगे, ठीक, तो इसका answer है, कि अगर हम revision file करना चाता है, कोई भी party किसके खिलाफ, जो भी decision आया है, 125 के according, तो वो जो है, court of session में file कर सकता है, या फिर high court में जाकर revision करा सकता है, clear, तो याद रखिएगा, दोनों ही ये competent court हैं किसके लिए हमारे revision को कराने के लिए, option number D जो है, इसका विल्कुल सही answer हो जाएगा, clear, moving ahead, next question पर आईए, in which case, it was held that by the honorable supreme court, that the married daughter is also liable to maintain her parents, अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, कि honorable supreme court of India के किस निरिडए में बताया गया, कि जो साधी सुदा लड़किया है, वो भी अपने parents को maintenance देने के लिए liable है, विसाया मनोहर आरत वर्सिस कासी राव, सविता भेन वर्सिस स्टेट ऑफ गुजरात, कीर्ति कान्त वर्सिस स्टेट ऑफ गुजरात, N.B. विक्षू वर्सिस स्टेट ऑफ अंध्रपदेश, अब इसको आपका सही answer मुझे को देना है, फटा-फट के द्वारा कहा गया है, इतनी सी बात आप से यहां पर पूछी गई है, जल्दी से answer करिये, सर ये cases याद नहीं रहते, cases ऐसे नहीं याद होते हैं, कि हम जब कोई भी case कहीं से पढ़ते हैं, और जो हमारे topic के लिए बहुत ज्यादा important होता है, उस section से related, उस case को क्या करना होग हमको अपने section की heading के ऊपर ही लिख देना है, और उसका एक line में just लिख देना है, और जब भी आप कोई भी bear act उठाने बैठोंगे, परसिस कासी राओ के landmark judgment में honorable Supreme Court ने ये declare किया था, कि जितनी भी merit daughter हैं, ठीक, वो भी libel हैं, कि उनसे भी जो है, उनके parents अगर unable to maintain himself or herself है, तो व next question है हमारा, no wife is entitled to receive maintenance from her husband unable under section 125 CRPC, if she has obtaining the divorce from her husband and has not remarry, option B, she is unable to maintain herself, option C, she is refuse to live with her husband on the ground of keeping mistress, और she is living in a adultery, यहाँ पर question पूछा जा रहा है, कि अगर हम बात करें किसकी 125 के according, तो कौन सी wife को husband के द्वारा maintenance देने के लिए force नहीं किया जा सकता, इस तरह किसे question पूछा जाएगा, और दूसरा question पूछा जाएगा, कि wife कब जो है, maintenance claim नहीं कर सकती husband से, ठीक, तो यही question आप से यहाँ पर पूछा गया है, ठीक, अब जल्दी से आप इसका answer बताईए, कि आ आपके according इसका answer क्या सही होना चाहिए, देखो 125 में wife के लिए specific ground दिये गए हैं, और इन specific grounds में कुछ चीजे बताई गई हैं, अब उन चीजों को बहुत ही ध्यान से आपको मेरे साथ क्या करना होगा, समझना होगा, और कैसे आप इसको समझ सकते हो, सबसे पहले एक बास समझ सकती है, और अगर उसके वो without justification अपने husband से अलग जाकर रहने लगती है, mutual concern से अलग जाकर रहने लगती है, या फिर वो किसी के साथ adulterous relationship में पाई जाती है, तो उसको husband की liability नहीं है कि maintenance देना पढ़े, ठीक तो यहाँ पर आप clearly देख सकते हो, कि इसमें लिखा है, she is living in adultery, ऐस इसी सारी महलाएं, ऐसी सारी wife हैं, जो के adultery में अपने husband के साथ में, मतलब adultery में अपने husband के होते हुए किसी के साथ रह रही है, उनके पास अधिकार नहीं है, कि वो 125 के according क्या कर सके, maintenance को claim कर सके, इतनी बात clear हुई आप सारे लोगों को, और दूसरी बात बताई गई है, यह अब यह पहला ground, she has obtained a divorce from her husband and not has remarried, तो इस case में, जहां पर एक महला ने अपने पती से divorce तो ले लिया है, और उसने दूसरी शादी नहीं की है, तब तक वो 125 में clearly क्या कर सकती है, maintenance को claim कर सकती है, दूसरा, she is unable to maintain herself, this is the most important point of section 125, कि महला क्या होनी चाहिए, महला पूरी तरीके से असमर्त है, कि वो जो है, क्या करेगी, वो जो है, अपने आपको maintain नहीं कर पाएगी, लेकिन situation अगर ऐसी हो, कि husband और महला की बरावर salary हो, तो उस case में महला के पास अधिकार नहीं होगा, कि वो maintenance claim कर पाए अपने पती से, और दूसरी सबसे important बात, कि अगर ऐसा हुआ, कि महल husband से ज़्यादा salary कमाती है, और husband unable to maintain himself है, तो इस case में husband wife से उल्टा maintenance मांग सकता है, इसी वजए से ये जो है, बहुती ज़्यादा important क्या होता है, बहुती ज़्यादा important section बन जाता है, husband और wife दोनों के लिए, ठीक, तीसरा, she is refused to live with her husband on the ground, that keeping a mistress, ठीक, तो या वो अपने पती से जो है क्या कर रही है, अलग रहने लग रही है, mutual consent से, या फिर without कोई भी agreement करके, ठीक, तो इन दोनों ही cases में, उसके पास 125 CRPC के according, maintenance लेने का कोई भी अधिकार नहीं होगा, clear, ठीक, option D is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आओ, which one of the following are liable under section 125 clause D of the criminal procedure code of payment of maintenance of their parents, who is unable to maintain themselves, son, daughter, sons and daughter both, none of the above, क्या कह रहा है, 125 clause 1, sub clause D के according, अगर हम बात करें कि CRPC में, एक माता पिता जो है, अपने आपको maintain करने के लिए sufficient नहीं है, तो वो किस से, जो है क्या, किस किस से, maintenance ले सकते हैं, ये बात आपसे यहाँ पर पूछी गई है, तो आपको यहाँ पर दिख सकते हैं, तो वो अपने father से क्या करेंगे, maintenance मांगेंगे, और अगर बच्चे बड़े हो चुके हैं, और वो earn कर रहे हैं, और father mother उस टाइम पर unable to maintain है, तो father mother को भी maintenance 175 के according ही दिया जाता है, और ये maintenance किस के द्वारा दिया जाएगा, son के द्वारा दिया जाएगा, और daughter के marriage हो चुकी है, तब भी, married daughter भी क्या करेगी, married daughter भी जो है, अपने parents को maintain करेगी, clear, तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर finally देखने को मिल रहा है, option number C is the correct answer of this question, clear, very good evening, अमन राज, चलिए, आगे चले, next question पर, इतनी चीज, clear, मैं यहाँ पर इतने question बता चुका हूँ, आपको clear हु पीडियेफ आज बना रहा था, वो पीडियेफ फाइनल स्टेज पर आते आते, नहीं मेरे से सेव हुई, सेव होने में उसमें जो है, गरवड हो गई, इसी वज़े से मैं इंगलिस के लेकर चले आया हूँ, अगर clear हुआ हो, तो फटा-फट से session को क्या करना होता है, like करना ह होता है, और बिना like किये, class आगे नहीं बढ़ती है, बोल बोल के मैंने आपकी आदत बिगार दी है, इसी वज़े से आप जब तक मैं कहता नहीं हूँ, तब तक session को like नहीं करते हैं, clear, अगर marriage daughter earn ना करती हो, तो वो भी unable to maintain himself or herself है, तो उससे maintenance आप कैसे claim कर सकते हो, that is the logical question, ठ CRPC के इन sections में नहीं लिखा हुआ है, clear, इतनी बात, चलें आगे, चलें, Tension मत लीजे, Dimple जी, आपकी इसकी Hindi PDF में जरूर भेजूंगा, इसमें Tension लेने वाली कोई भी बात नहीं है, ठीक, नहीं, इसको मैं translate करवा के पक्का भेजूंगा चैनल पर, C is the correct answer of this question, coming to the next question, under section 125 CRPC, can order to make a maximum monthly allowances for the maintenance up to 3000, 4000, 5000 या फिर unlimited, अब यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, सबसे पहले आपको यह चीज समझनी है, आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, PDF कहाँ पर मिलती है, सानु चौधरी को पहले यह बताओ भाई, PDF कहाँ पर मिलती है, सानु चौधरी आप पहली बार क्लास में आए हैं, यार क्लास के स्टार्टिंग में बताया था, बार बार बच्चे एक ही सवाल पूछ रहे हैं, कि हिंदी के कोश्चन कहाँ गए, आज हिंदी की PDF सेव नहीं हो पाई, इंडिया पागिस्तान का मैच देखते देखते 6 बज गए थे, और मैं कोश्चन बनाकर उसको सेव ही करने वाला था, तब तक लैप्टॉप डाइरेक्ट सट डाउन हो गया, मैंने ध्यान नहीं दिया, और इस बज़े से आज आज आप टेलीग्राम गुरुप पर मैं डाल दूँगा, इतनी बात समझ में आई सबको, अब दुबारा इस कोश्चन को मुझसे रिपीट मत करिएगा, इस जो है सेशन की PDF आपको मिलती कहां है, टेलीग्राम गुरुप है मेरा, जिसका नाम है, अपूर्व शर्मा ओफिशिल, इस टेलीग्राम गुरुप को सर्च करना, यहाँ पर यह PDF सेशन को कम्प्लीट करने के बाद दी जाती है, टिक, अनलिमिटेड, वेरी नाइस, वेरी नाइस, अब यहाँ पर पूछ रहा है, सेक्शन 125 CRPC की बात करें, तो कितना जो है, मैक्जिमम अमाउंट है, जो मेंटिनेंस के रूप में दिया जाता है, यह चीज आप से पूछी जा रही है, क्लियर, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, कि अगर हम बात करते हैं, किसकी हम बात करते हैं, मैंटिनेंस की, तो सेक्शन 125 में, 2001 से पहले कपसे, 2001 से पहले एक लिमिट दी गई थी, कि 500 अर्पे तक क और यहाँ पर ultimate word का, जो है unlimited word का लिख दिया गया है, कि जितना court of magistrate क्या समझे, court of magistrate यह समझे कि इस व्यक्ति की income इतनी है, और उसके हिसाब से उसको maintenance देना है, तो यह जो है, अब CRPC के 125 में, कोई भी क्या, कोई भी चीज यहाँ पर नहीं बताई गई है, सबसे महगा तला जानते हो, गोल्फ वाले प्लियर को, गोल्फ केलते थे, उनका अपसक सबसे महगा तलाक हुआ है, clear, लेकिन वो यहाँ पर जो है, क्या, यहाँ पर इंडिया में, इंडिया की laws के according नहीं हुआ, लेकिन रितिक रोशन के बारे में सुना होगा, ठीक, तो judicial magistrate, first class के सामने, आ यह किसी, जो भी हमारे citizens of India हैं, उनके लिए applicable है, और irrespective of क्या है, irrespective of religion है, किसी भी धर्म का आदमी जाकर maintenance को claim कर सकता है, यह वाला point बार बार बोलने का मतलब यह ही है, कि यह जो है आप से पूछा जाएगा, 125 या chapter 9 of CRPC is a secular provision or not, ठीक, तो यहाँ पर, अब कितना भी, जित हिसाब को देखते हुए maintenance को order कर सकते हैं, और यह amendment वाली याद रखिएगा, कि 2001 के amendment से पहले 500 रुपे की limit हुआ करती थी, जिसको अब खतम कर दिया गया है, clear, चालो, next question पर आजाओ, फटाफट से, who cannot claim maintenance under section 125 of criminal procedure code from a person having sufficient mean neglected or refuse to maintain himself or herself, ठीक, father and mother unable to maintain themselves, illegitimate minor child unable to maintain herself, wife is unable to maintain herself, brother is unable to maintain himself, क्या कह रहा है, ऐसा कौन व्यक्ति है, जिसको 125 CRPC धारा के अंतरगत हम जो है, maintenance नहीं देंगे, चाहें उसके पास sufficient mean हो, चाहें उसके पास sufficient mean नहीं हो, जल्दी से इस question का answer कीजे, देखते हैं, कितने लोग इसका सही जबाब देते हैं, जल्दी बताईए, जल्दी बताएं, देखो, मैंने starting में ही बताया था, 125 में, father mother claim कर सकते हैं, अपने बच्चे से, और बच्चा चाहें legitimate हो, चाहें illegitimate हो, अपने father mother से maintenance claim करेगा, जब तक वो major नहीं हो जाता, अगर बच्चा unsound है, तब वो क्या करेगा, तब अपने उम्र तक, जब तक unsoundness है madness है, या फिर unable to work है, physical handicapped है, तो जब तक वो work नहीं करता, earning नहीं करता, तब तक मावाप से maintenance ले सकता है, अगर किसी भी मावाप की बच्ची की शादी होकर चली गई है, तब तक उसके बाद married daughter के father mother परेशान है, और उनके पास unable to maintain himself herself herself का कोई भी system नहीं है, तो वो married daughter से भी maintenance ले सकते है, husband wife से wife, husband से maintenance ले सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि brother जो है, क्या brother का कोई भी concept हमको section number 125 में देखने को नहीं मिलता, father mother ले सकते है, legitimate minor, illegitimate minor son ले सकता है, wife ले सकती है, अगर वो maintenance अपने आपको maintain नहीं कर सकती, लेकिन brother का यहाँ पर कोई भी right 125 में नहीं बताया गया है, तो option number D, जो है क्या हो जाएगा, option number illegitimate minor son unable to, option number D is the correct answer of this question, ठीक, यहाँ पर D option, जो है क्या होगा, इसका correct answer होगा, clear, next पर आते हैं, in which case the supreme court held that 125 CRPC is applicable to all respect of their religion, अब यहाँ पर क्या कह रहा है, कि यह बात किस में कही गई, कि honorable supreme court of India, section 125 CRPC, का जो है, हर एक religion के लोगों पर क्या होगा, applicable होगा, यह question आप से पूछा गया है, यह question आप से पूछा जा रहा है, जल्दी से इसका answer करिए, जल्दी से इसका answer करिए, जल्दी से इसका answer करिए, Muslim women's को भी क्या देता है, right देता है, कि वो जो है, अपना maintenance, इसलाम धर्म को छोड़ कर, chapter number 9 में claim कर सकती है, कैसे claim कर सकती है, अब इसका region समझ लीजे, पहले क्या हो करता था, अगर हम Islamic perspective से देखें, तो women's को जो है, चार साधी करने का अधिकार होता है, इसी बज़े से, जो है, क्या होता था, women's के marriage के time पर, उनका door fix किया जाता था, एक होता है prompt door, एक होता है differed door, prompt door मतलब, जैसे ही साधी हुई, वैसे ही दिया जाएगा, differed door मतलब, शाधी के time पर ही fix कर लिया जाएगा, लेकिन उसमें condition होंगी, कि जब dissolution of marriage हो रहा होगा, तब जो है, क्या दिया जाएगा, ये door दि जाएगा, ठीक, ये जो है deterrent effect create करने के लिए, जिससे के husband बार बार दूसरी शादी नहीं करता रही, इस वये से इस मुख provision को लाया गया, लेकिन उसके बाद हमें देखने को मिलता है, कि Islamic perspective से ही, जब भी कोई divorce हुआ करता था, तो उसकी महलादर husband से maintenance मांगा करती थी, तो इ remarry नहीं कर रही है, तब भी उसके पास अधिकार नहीं है, कि वो जो है maintenance claim नहीं कर सकती, और इसी मुद्दे को जो है किस case में हमारे एहमत खान वर्सिस सावानो बेगम के landmark judgment में honorable supreme court of India के सामने रखा गया, और इस case में honorable supreme court ने held किया, कि Islamic law के perspective से, अगर Muslim male अपनी wife को, अपनी wife को इद्दत पीरड तक क्या, इद्दत पीरड तक maintenance देने के लिए बाद है, clear, तो उसके बाद हम सारी Muslim महलाओं को, जिनको maintenance चाहिए, इद्दत पीरड के बाद में, हम जो है, उनका maintenance का right 125 CRPC के तहत देंगे, और तवी से, इस landmark judgment से ही, ये, जो है, क्या honorable supreme court का contention निकल कर आता है, कि जितनी भी Muslim बहने हैं, और उनको maintenance लेना है, अगर अपने husband से, तो Islamic law के perspective से, वो इद्दत पीरड तक ले सकती है, और उसके बाद में, वो criminal procedure code 1973 के chapter 9, section 125 में, अपने पती से, जब तक कि वो दूसरी शादी नहीं कर लेती, तब तक maintenance claim कर सकती है, clear, ये, जो है, held किया गय एहमद खान versus सावानो बेगम केस में, और ये बहुत ही interesting और landmark judgment है, Islamic law के respect से, ठीक, तो option number C, जो क्या है, इसका बिलकुल सही जबाब है, moving ahead, next question पर आईए, फटा-फट से, who amongst the following is not entitled to maintain under section 125 CRPC 1973, illegitimate minor child, divorce wife, father, या फिर uterine, प्रदर, 125 CRPC के according, किसको maintenance जो है, नहीं दिया जा सकता, ये चीज आप से पूछी गई है, easy question है, किसी का गलत नहीं होना चाहिए, और आप सब लोगों से आसा है, कि इस question को सही देंगे, देखिए, illegitimate minor child, अपने माता-पिता से maintenance ले सकता है, divorce wife, जब तक, remarry नहीं करती, तब तक, जो है maintenance ले सकती है, father maintenance ले सकता है, अपने बच्चों से, अगर वो maintain करने में, अपने आपको sufficient नहीं है, तो, और उसके बाद आपको देखने को मिलता है, कि जो uterine brothers होते है, ठीक, uterine brothers का कोई भी अधिकार नहीं है, कि वो 125 के according, अपने किसी भी relative से maintenance मांग सके, clear, तो option D, जो है, इसका बिल्कुल सही जवाब है, next question, under section 125, clause 4 of CRPC, who of the following cannot claim maintenance, अब यहाँ पर क्या कह रहा है, 125, 4 CRPC के according, किसको maintenance नहीं दिया जाएगा, सबसे पहले, wife, जो कि adulterous relationship में रह रही है, दूसरा, wife, living separately via mutual consent, अपनी पती से, जो ह क्या mutual consent के साथ में क्या कर रही है, साथ में रह रही है, तीसरा, wife, without any sufficient reason, refuse to live with her, with the husband, ठीक, wife ने, बिना किसी कारण के, अपने husband के साथ में, रहने से, इनकार कर दिया है, तो इस case में, वो पूछ रहा है, आपसे, कि इस case में, बताइए, किन cases में, wife को maintenance नहीं दिया जाएगा, तो यह चारो ही basic ground है, as per section 125 clause 4K, according कि adult trust relation, अगर mutual agreement करके, या mutual consent के साथ अलग रही है, तब, और तीसरा, कि वो without justification, without any reason, without any cause, जो है, अपने husband से अलग जाकर, separate जाकर रहने लगी है, तब husband की responsibility नहीं है, कि वो अपनी wife को maintenance दे, as per section 125 of CRPC, तो option D, जो है, इसका clear, cut, बिल्कुल, सही जवाब है, A, सही जवाब नहीं है, बेटा, कौन सा option clear है, option number D, is the correct answer of this question, clear हुई इतनी बात, चलिए, आगे चलते हैं, next question पर, an order for maintenance or interim allowance can be cancelled under the circumstances stated under, 125 subclose 5, 127 subclose 2, 127 subclose 3, 109 of the above, अब आप से पूछा क्या जा रहा है, कि अगर maintenance या फिर interim allowances का कोई भी order हमको cancel कराना है, circumstances के change होते हुए, तो case जो है, section में कराया जा सकता है, देखो, कोई बच्चा question पूछ रहा था, ऊपर चला गया answers में, दुबारा पूछ लीजेगा, मैं बता दूँगा, ठीक, देखो, यहाँ पर क्या है, an order to maintenance or interim allowance को, अगर हमें cancel कराना है, suppose कीजिए, यहाँ पर समझाना क्या चाह रहे है, 125 में क्या हुआ, हमारे wife को maintenance अलोट हुआ, ठीक, maintenance अलोट हुआ, उस maintenance का amount बिलकुल certain रखा गया, और quote के according कहा गया, कि यह जो है maintenance दिया जाना चाहिए, तो यहाँ पर यह maintenance husband दे रहा है, लेकिन situation क्या हो हजबेंड को 5000 रुपे salary मिलती थी, अब हजबेंड की salary या job ही चली गई, ठीक, तो उस case में या फिर wife ने क्या किया, एडल्टरस relationship में किसी के साथ आ गई, या फिर remarriage कर ली, दूसरी marriage कर ली, ठीक है, तो इस case में wife का अधिकार नहीं बनेगा, कि वो maintenance continue कर सके, तो उस maintenance को क्य क्या cancel कराया जा सकता है, कि section के according, तो ये बात आपको बताई गई है, कि 127, 125, 100, इसको cancel कराया जा सकता है, option number D, एक second, किसमें cancel कराया जा सकता है, 127 close 2 के according, interim maintenance के order को cancel कराया जा सकता है, clear, तो option number B is the correct answer of this question, ठीक, आगे चलते हैं, next question पर, against the order of magistrate under section 125 CRPC, the remedy is, appeal in the court of district and the session judge, revision in the court of district and the session judge, appeal in high court, revision in high court, क्या कह रहा है, 125 के against में, अगर किसी भी इनसान को क्या करना है, judicial magistrate का order आया है, उसकी appeal करनी है, तो वो किस court में कर सकता है, revision करना है, तो किस court में कर सकता है, बताइए फटाफट से, देखो, यहाँ पर 125 का matter सुना कैसे जाएगा, summons cases की तरह सुना जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर कैसे, आपका इसमें जो है, क्या, हमारे judicial magistrate first class क्या करेंगे, judicial magistrate first class को सुनेंगे, और यहाँ पर एक important बात याद रखने वाली है, कि अगर revision इसका कराया जाएगा, तो revision कौन करेंगा, revision में याद रखिएगा, दो quote करते हैं, सबसे पहला quote कौन सा होता है, सबसे पहला number का quote होता है, हमारा इसमें, court of session और दूसरा होता है, high quote, लेकिन जब हम बात करते हैं, judicial magistrate first class की, तो JMFC की जो appeal जाती है, 125 की, वो किसके पास, court of district और session judge के पास जाती है, ठीक, तो option number A is the correct answer of this question, लेकिन revision, court of session और high quote के सामने होगा, ये question भी JLO में as it is चिपका हुआ मिलेगा, और appeal की जब बात आएगी, तो appeal किसके सामने होगी, appeal जो है, पूरी तरीके से हमारे court of district court के सामने, और session court के सामने जाएगी, JMFCQT, ठीक, तो option A जो है, इसका बिल्कुल सही जबाब होगा, दो question यहाँ पर मैंने आपके करा दिये, क्यार कि district court में, और session judge में, इसकी appeal जा सकती है, और revision कहां जाएगा, revision जो है, हमारा court of session में, या फिर high quote में, ठीक, तो ये बाला revision का याद रखिएगा, और appeal की अगर बात करें, तो district court के लि जीजे, दोनों में ही जो है, सारी चीज़ा जाती है, sir जी, unmarried लड़की अपने ब्रदर से maintenance ले सकती है, unmarried daughter अपने father-mother से maintenance ले सकती है, ब्रदर से maintenance नहीं ले सकती, और father-mother की responsibility होगी, कि वो जो है, कब तक maintenance करेंगे, जब तक क्या कहते हैं, maintenance कब तक देंगे, जब तक कि उ daughter की शादी नहीं हो जाती, clear, तो इसका जो answer है, वो है option number A, लेकिन revision वाले का answer है, option number B, ठीक, तो option A, revision में ये दोनों, और appeal में ये दोनों, ठीक, चालो, आगे चलते हैं, next question पर, period of limitation for executing of order of maintenance under section 125 CRPC is, क्या कह रहा है, कि अगर हम 125 के order of maintenance का क्या कर रहे हैं, execution करा रहे हैं, तो उस period of limitation कितना होगा, इसका मतलब, यहां पर 125 का किसी भी court ने आदेश किया, और maintenance को allot कर दिया, या फिर maintenance को allot किया गया, तो उस maintenance की order का execution, उसको execute कितने दिनों में कराया जाएगा, one year from the date, one year from the date on which it becomes due, three years from the date on which it becomes due, six months from the date on which it becomes due, three months from the date on which it becomes due, parents नहीं, एक मिनट यार, क्या कोशन पूछे को, parents नहीं है, और parents की property भाई के नाम है, तो सर भाई ले सकती है, parents नहीं है, और भाई के नाम पर है, ठीक, तो भाई एक बात बताओ, जब parents नहीं है, तो जब parents, वो बच्ची अगर existence में थी, तो वो automatically property में हगदार थी, तो उसको property मिली होगी, तो उसको property मिलेगी, clear, तो यहाँ पर क्या रहा है, अब इस question पर बताईए, period of limitation for execution of the order of maintenance is under section 125 CRPC is, ठीक, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर आपसे कह रहा है, कि कब execution कराया जा सकता है, order of maintenance का, जो quote के द्वारा दिया गया है, तो one year from the date on which it's become due, एक साल में, जब से वो, एक साल के अंदर, जब से maintenance को due किया गया है, suppose करिएगा, अब यहाँ पर order आता है, किसका maintenance का order कोट के द्वारा ठीक, और यह maintenance के order में लिखा होता है, कि 5000 रुपे, जो है, maintenance प्रोवाइड करना है हर महीने, और जिस दिन से यह order आता है, उस दिन से husband अगर पहले दे रहा है, तो ठीक है, लेकिन जिस दिन से उसने देना बंद कर दिया, उस दिन के एक साल के अंदर, wife के प से एक साल तक महला के पास अधिकार है, कि उस court order को execute कराने के लिए जा सकती है, अगर यह situation रही, कि यहाँ पर देगे situation समझेगा, कि यह situation अगर रहती है, कि order आया, कि 5000 रुपे महीने maintenance देना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, 6 महीने तक husband ने maintenance दिया, और 7, 8, 9, 10, 11, 12, 7 तुम्हें महीने से maintenance 5,000 रुपे देना बंद कर दिया, तो wife के पास जब से maintenance देना बंद किया है, 6 महीने से लेकर, अगले 12 मन्त तक क्या होगा, पूरा time होगा, कि वो जो, जो भी due maintenance है, husband का, उसको लेने के लिए, एक साल में matter को, court के सामने ले जा सकती है, clear, तो option A, इसका ब पूछिए क्या सवाल है, बेटा, आप कोई comment नहीं करेगा, पहले advocate बलविंदर जी पहले आप अपना question पूछ लिए, क्योंकि question आता है, फटा-फट से उपर चला जाता है, comment आने लगते हैं, मैं आगे जबी जाँगा, जब advocate बलविंदर जी के सवाल का मैं जवाब दे दू ठीक, maintenance का कोई भी आपका सवाल रहनानी चाहिए, क्योंकि इससे जेलो में बहुत ज़्यादा question पूछे जाएंगे, बलविंदर जी, now ask me your question, उसके बाद हम class को आगे continue करेंगे, पहले आप अपना question पूछ सकते हैं, और अब आप type करके लिखकर भेज दीजे, यही question मैंने अ अब से maintenance रोखा गया है, उसके एक साल तक, ठीक, आप क्या कर सकते हो, maintenance को लेने के लिए, petition file कर सकते हो, यह question का यही मतलब है, ठीक, नहीं बूछ रहे हैं, आगे चलते हैं, ठीक है, चलिए, क्योंकि बारवार comments में कोई बच्चा लिखता रहता है, कि सर मेरा question नहीं है, मेरा question नहीं है, मेरा question नहीं है, तो फिर दिमाग divert होता रहता है, answer आते हैं, तो फटावट से बताने मजाता है, कितनों ने सही दिया, कितनों ने गरत दिया, उससे पता लग जाता है, कितना समझाना है, चलिए, आगे चलते हैं, next question पर आईए, the maximum limit of amount 500 that could be paid to a wife as a maintenance under section 125 of CRPC was removed in 1973, 1989 2001-2017, ठीक, 500 रपे तक की जो limit थी, उसको कब हटाया गया, 2001 में इसको हटा दिया गया, और उसके बाद judicial magistrate first class पूरी तरीके से, क्या हो गए, freehand हो गए, कि वो जितना case to case, think fit समझें, उतना maintenance wife को दे सकते हैं, ठीक, हो सकते, उनके सामने अलग अलग तरीक है, कि maintenance के माम ले उसकी wife को उसी केस, आपसे जैसा maintenance पहले, husband अपनी wife को जैसे पहले maintain करने में पैसा खर्च करता था, उतना ही maintenance जो है, judicial magistrate के सामने दिया जाता है, तो she is the correct answer, important question है, जो पूछा जा सकता है, which case, it was held that the second wife of a person, whose husband, first wife is alive, cannot claim maintenance from her husband, under section 125 CRPC 1973, बहुत ही interesting question है, यहाँ पर कह रहा है, कि Supreme Court ने यह किस case में held किया, कि अगर किसी भी second wife के, जो है क्या maintenance नहीं दिया जाएगा, 125 CRPC के तहत, जब उसने क्या किया है, जब उसने first wife के रहते हुए शादी कर ली है, तो यह किस case में कहा गया है, state of हर्याना वर्सिस संत्रा, महेरा विस्वा वर्सिस सुएता विस्वा, खे none of the above, देखो बहुते interesting case है, अब यहाँ पर 125 में honorable Supreme Court ने यह क्यों कहा, जब उनरेबल Supreme Court ने यह कहा, कि अगर आपकी valid marriage हुई है, क्या, valid marriage हुई है, valid marriage का मतलब आपने personal laws के according, बिल्कुल सही साधी की है, और personal laws के according, या फिर जो भी आपके secular provisions हैं, जैसे हमारा, Secular provisions कौन सा, Special Marriage Act, ठीक, तो Special Marriage Act के सारे ingredients को fulfill करके, valid marriage की है, तब ही आपको 125 CRPC का फायदा दिया जा सकता है, और अगर किसी की first wife जिन्दा है, और उसने जो है, दूसरी शादी कर ली, तो दूसरी वाली को कोई भी अधिकार नहीं है, क्योंकि उसको पता था, उसकी first wife जिन्दा है, तो उसकी शादी valid नहीं हो सकती, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, खेमचंद उम्प्रकास versus State of Land, गुजरात के landmark decision में, ओनरेवल सुप्रीम कोट ने ये held किया, option number C is the correct answer, next question, under which one of the following section of the criminal procedure code, 1973, monthly allowances और the interim allowances of maintenance can be altered, 125, 126, 127 या फिर 128, पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है, कि monthly allowances को या फिर interim allowances को alter किया जा सकता है, मैंने अभी आपको बताया था, क्या answer है, इसका 127 clause 2 के according, कोट कर सकती है, और 127 इसका विलकुल सही जवाब है, moving ahead, unmarried daughter को बेटा, 27, 18 तक नहीं, unmarried daughter को दिया जा सकता, साधी तक, जब वो married हो जाएगी, तब जो है, उसके husband की responsibility होगी, कि वो उसको maintenance देगा, ठीक, आगे चलते हैं, next question पर, amongst the following, who is not a competent to use the civil force for dispersal of assembly under section 129 of CRPC, any judicial magistrate, an executive magistrate, officer in charge of police station, any police officer not below the rank of sub inspector in the absence of officer in charge of police station, क्या कह रहा है, कि अगर हमको कोई भी, क्या करना है, assembly को disperse करना है, civil force का इस्तमाल करने के लिए, तो कौन व्यक्ति यहाँ पर order नहीं दे सकता, चार option है, पहला है, judicial magistrate, दूसरा है, executive magistrate, तीसरा है, officer in charge of police station, या फिर वो officer, जिसकी जो है, sub inspector से नीचे की rank नहीं है, उस case में, जल्दी से बताईए, देखिए, यहाँ पर आपको clearly बताया जा रहा है, कि कौन नहीं दे सकता, यह चीज आप से पूछी गई है, तो 129 के according, executive magistrate, जो है, क्या कर सकते है, civil force को, इस्तमाल करके, किसी भी assembly को disperse करा सकते है, दूसरा, officer in charge of police station, या फिर वो सारे लोग, जो के, sub inspector की rank से जादा है, वो officer in charge of police station के, ना होने पर, क्या करा सकते है, civil force का इस्तमाल करा सकते है, तो, judicial magistrate को यह power नहीं है, option number A is the correct answer of this question, clear, moving ahead, next question पर आओ, under which section of code of criminal procedure, a district magistrate, और sub divisional magistrate में prevent environment pollution, अब देखो क्या पूछ रहा है, कि DM और SDM, यह question बहुत पूछा जाता है, कि 133 में, जितने भी judges के name लिखे, देखो, हमने अभी 139 पढ़ा, 139 में कौन-कौन magistrate order कर सकता है, ठीक है, फिर 130 में देख लेना, कौन-कौन magistrate order कर सकता है, और फिर 133 में, किस-किस magistrate के पास right है, और 133 बात किस की करता है, environmental pollution की बात करता है, यह question भी आपसे लगातार पूछा जाता है, ठीक तो यहाँ पर 133 में, environmental pollution या फिर environmental safety के जो बात है, वो magistrate, subdivisional magistrate के द्वारा prevent करने का order दिया जाता है, यह 4-5 question आपके इस वाले पार्ट से बहुत ज़्यादा important हो जाते हैं, moving ahead, next question, if a person against whom an order under section 133 CRPC is made, appear and so cause the order magistrate cell option A, take evidence in the matter as in someone cases, take evidence in the matter as in warrant cases, take evidence in the matter as in extraordinary cases, take no evidence, अब आपको इसका सही answer देना है, बताइए फटाफट से, if a person against whom the order under section 133 CRPC is made, appears and so cause against the order of magistrate cell B, क्या होगा इसका विल्कुल सही जबाब, कितने लोग सही जबाब दे सकते हैं, जल्दी से बताइए, देखते हैं, कितने लोग इसका सही जबाब दे पाएंगे, as in summon cases is the correct answer of this question, option number A जो है, इसका विल्कुल सही जबाब है, clear होई इतनी बाद, moving ahead, next question पर आईए फटाफट से, in which one of the following cases, it was held that previous chapter 8 of CRPC being in the public interest, are not violative of article 19 of the constitution of India, रामचंद वर्सिस स्टेट, शिव नरायन वर्सिस बनमाली, मदू लामबिया वर्सिस SDM मोंगी, रामप्रिसाद वर्सिस इंपिरर, बहुती landmark judgment है, जहां पर यह बताया गया, कि जो chapter number 8 है, इसका CRPC का, वो जो है, violation नहीं है, हमारे article 19 of Indian constitution का, यह चीज जो है, on report Supreme Court of India ने held की थी किस में, मधू लामबिया वर्सिस SDM मोंगी के case में, तो option number C, very good surrender, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल option C, जो है, इसका बिल्कुल सही जवाब है, moving ahead, next question पाते हैं, a magistrate has power to deal with the urgent cases of apprehended danger or nuisance, under section 133, 144, 145, 107, ठीक, क्या कह रहा है, apprehended danger or nuisance को रोकने के लिए, urgent basis पर, metro, magistrate साब क्या कर सकते हैं, आदेस दे सकते हैं, यह क्या है, यह है हमारा, धारा 144, curfew के नाम से आपने सुना होगा, धारा 144 CRPC, जो है most important है, JLO के respect में, तो जितने भी student हैं, इसको अच्छे से, bare act से, read करके जाएंगे, clear, इसके respect में, दो-तीन question और हैं, जो बनते हैं, उसको कर लेते हैं, order under section 144 CRPC is amendable to writ jurisdiction on violation of any fundamental rights, this was held in the case of दिवाकर नायक वर्सिस पुष्पलता पटेल, गोपाला चार्या वर्सिस स्टेट अफ केरला, गुलाम अबबास वर्सिस स्टेट अफ यूपी, सलीम रमेश वर्सिस स्टेट अफ आंध परदेश, क्या कहे रहे हैं, रिट जूरिडिक्शन के amendable जूरिडिक्शन की बात कर रहे है, जब fundamental rights का violation हो रहा है, उस समय पर, ठीक, तो ये आपको directly यहाँ पर पूछा जा रहा है, section 100, सुनील गुजजर जी को कोई जवाब दे कि आज हिंदी के question क्यों नहीं, मिलेंगे, मैं PDF जब share करूँगा गुरूप पे, कल शाम तक, तो उसमें आपको हिंदी के question मिलेंगे, अभी इसलिए नहीं मिले हैं, क्योंकि आज PDF last moment पे save नहीं हो पाई थी, और मैंने हिंदी के सारे question ट्रांसलेट किये भी थे, इंग्लिस के बनाने के बाद मैं, लेकिन वो save नहीं हुई, कारण क्या था, इंडिया, पाकिस्तान, मैं चल रहा था TV पर, मैं कर रहा था laptop पर काम, मैंने देखा नहीं, laptop direct off हो गया, और इस वज़े से 5 मिनट पहले, class आपकी save नहीं हुई, और फिर मैं इस class को cancel करना चारा था, मैंने फिर सोचा कि आप जो है, बहुत ज़्यादा panic करोगे, कि classes रुक रुक के हो रही है, इसी वज़े से मैंने आज एक class ली है, और मैं इसमें जो है क्या, मैं इसका आपको पूरी तरीके से convert करके, कल शाम तक जो है, इसके हिंदी वाले बच्चों के लिए, गुरुप पर PDF डाल दूँगा, वहां से हिंदी वाले बच्चे इन questions को भी लगा लेंगे, ठीक है, अब किसी को कोई confusion तो नहीं है, इसका PDF आपको मिलेगा, ठीक, चलो, तो इसमें क्या पूछ रहा है, आपको इस question का जो सही answer है, वो है, option number C, गुलाब अबबास versus state of UP, 1981, Supreme Court, 2198, ठीक, यह जो है, हमारा एकदम landmark judgment है, option number C is the correct answer of this question, आगे चलते हैं, next question पर, any public notice issued or an order made which prohibited carrying arms in a processing or mass drilling or mass training with the arms shall we remain in force not more than 2 months, 4 months, 3 months, या फिर 5 months, क्या कह रहा है, mass drilling या फिर हत्यार ले करके आप नहीं जा सकते, यह order कितने दिन तक पारित किया जा सकता है, यह चीज आप से यहाँ पर clearly पूछी गई है, फटाफट से इसका जल्दी से जबाब दीजिए कि कितने दिन तक के लिए यह order issue किये जाते हैं, very good, 3 महीने के लिए यह order issue किया जा सकता है, option number C is the correct answer of this question, clear हुआ इतनी बात, चलिए, आगे चलते हैं, next question पर, the objection of proceeding under section 145 CRPC is towards of danger a breach of peace and not to be determined the title, it was observed in the case of Union of India versus अजीवुद्दीन खातून, नंदी राम versus चंदी राम, रोशनलाल versus स्टेट, रामाधिन versus सामा देवी, जल्दी से बताईए, object of proceeding under 145 of CRPC की बात कर रहा है, तो ये किस case में held किया गया था, ये चीज़ आप से यहाँ पर पूछी गई है, ये नंदी राम versus चंदी राम का लेंडमाग जज्मेंट है, जिसमें ये चीज़ आपकी held की गई थी, clear, तो option B is the correct answer, not the option A, B, जो है इसका क्या है, A, इसका गलत आंसर है, नंदी versus चंदी के case में राम लगा लीजेगा, नंदी राम versus चंदी राम के लेंडमाग जज्मेंट में इसको जो है held किया गया था, supreme food के द्वारा, B is the correct answer, clear, six month के लिए आगे बढ़ाया जा सकता है, हाँ, उसको read करना ज़रूरी है, under section 145 CRPC, in dispute as the immovable property, the executive magistrate can decide the question of possession and title, actual possession, title, या फिर all of the above, क्या question क्या पूछ रहा है, आपको ये समझना है, question आपसे ये पूछना चारा है, कि अगर 145 CRPC में dispute है, किसी भी immovable property को लेकर, तो जो executive नयाय, मतलब कारे-कारी magistrate है, can decide the question of possession, और title का decide कर सकते हैं, actual possession का decide कर सकते हैं, title का decide कर सकते हैं, या सारी ही चीज़ें वो जो है decide कर सकते हैं, तो उनके पास ये अधिकार है, executive magistrate, कारे-कारी magistrate के पास, कि वो सिर्फ जो है, किसका actual possession है, इस पर अपना मत दे सकते हैं, immovable property के respect में, बाकी कोई भी चीज़ नहीं कर सकते, ठीक, possession नहीं, सिर्फ actual possession की बात करेंगे, title dispute नहीं सुन सकते, title dispute जो है किसके द्वारा सुना जाएगा, title dispute सिर्फ पर सिर्फ civil court के द्वारा ही सुना जाएगा, और junior division, senior division के court में, वो matter जाएंगे, ना कि criminal court के matters, ठीक, तो actual possession की जो बात है, वो decide की जा सकती है, moving ahead, next question, any dispute relating to the possession of immovable property, under the code of criminal procedure, is decided by, क्या कह रहा है कि, possession of immovable property, CRPC के अंदर किसके द्वारा decide किया जाता है, judicial magistrate first class, high court के judges, session court, या फिर executive magistrate के द्वारा, जल्दी से answer करिए, फटा-फट, सारे लोग इसका जल्दी से answer करें, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है, आवाज आ रही है अपनों, पैर से किसी गया हो, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है, कि simple भासा में, asset decision, जहाँ पर किसकी बात होती है, possession of immovable property की, तो वो जो है, CRPC के अंदर किसके द्वारा, decide किये जाते हैं, देखो, यहाँ पर भी word possession use किया है, यहाँ पर title use नहीं किया, क्योंकि title suit आते ही, यह क्या होंगे, यह सारी चीज़ें, जो है, पूरी तरीके से किसमें चली जाएंगी, title suit आते ही, यह सारी चीज़ें, CPC 1908 के according, जो है, deal होने लग जाएंगी, clear हुई इतनी बार, तो अब यहाँ से आपको पूछ रहा है, तो इसका जो सही answer है, वो है, executive magistrate, possession, जो है, possession of removal property पर, अपना मत दे सकते हैं, अपनी opinion, दे सकते हैं, तो option number D, is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आते हैं, a revision can be filed, against an order, passed an order, by sub-divisional magistrate, under section 145, clause 6 of CRPC, in the court of district magistrate, additional and, ADM administration, chief judicial magistrate, या फिर, session judge, जल्दी से बताइए, इसका आपके according, क्या जो है, सही answer होना चाहिए, किसकी बात कर रहा है, revision can be filed, against the order of, 145, किसके दोड़ा, किसके पास जाएगा, वो जाएगा, हमारे session judge के, पास में, बिल्कुल सही जबाब, option number D, is the correct answer of this question, मैंने आपको पहले ही बताया था, कि आपको अब 154 section से, थोड़ा जो है, क्या करना है, अपने आपको ज़्यादा conscious रखना है, classes के अंदर, क्यूंकि अब हम, CRPC का सबसे important part करने जा रहे है, section 154 से start होगा ये, और हमें देखने को मिलेगा, कि इसका जो पूरा total, जो है आपको क्या, total हमारा, 1225 तक के sections बहुत ज़्यादा important है, जिसमें section 210 तक, जो है सबसे ज़्यादा important section है, और अब हम पूरी तरीके से, procedure को start करने वाले हैं, और ये procedure हमारी help करने वाला है, CRPC के पूरे concept को समझने के बारे में, अब तक हमने CRPC में जितनी चीज़े पड़ी, कि किस तरीके से किस court को क्या power होगी, कैसे court summons करके parties को बुलाएगा, और कैसे सारी चीज़े की जाएगी, अब हम पूरी तरीके से, जो है क्या करना चाहते हैं, पूरी तरीके से, code of criminal procedure को start कर रहे हैं, और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि अब हम CRPC का जो main procedure है, main crux है, उसके अंदर जा रहे हैं, section 154 से लेकर, 160 तक आज जो है, हम सिर्फ 6 section ओपर आने वाले questions को discuss करेंगे, और यह 6 section से सबसे ज़्यादा question आपके यहाँ पर पूछे जाते हैं, JLO में सारी ही चीज़े, directly आपको as a test chip की हुई मिलेंगी, और इस area से सबसे ज़्यादा question आने वाले हैं, तो 176 तक कहां तक 154 से 176, यह 19 section आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important है, जो कि आपको JLO के exam में मिलेंगे, और आज एकदम fire कर देनी है, CRPC के FIR के concept को समझने में, ठीक तो FIR का concept हमारा यहां से start हो रहा है, और 154 से हम start करने वाले हैं, अब यहाँ पर एक important बात, कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं, और जो भी हमने CRPC 1973 की इस मेराथन class में पढ़ा है, वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त करना चाते हैं, तो आपको अपूर शर्मा ओफीशल इस टेलीग्राम गुरूप पर मुझसे connect करना है, यहाँ पर आप मुझसे कोई भी जानकारी ले सकते हैं, और CRPC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की हैं, वो सारा content अपूर शर्मा ओफीशल इस टेलीग्राम गुरूप पर आपको अब मिल जाएगा, और अपूर शर्मा 252 यह है मेरा Instagram अकाउंट, इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूं, तो आप message जितने भी लोग मुझसे connect हो कर अपना कोई भी doubt या सवाल पूछना चाते हैं, वो अपूर शर्मा ओफीशल 252 अपूर शर्मा ओफीशल आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कीजेगा, आपको मेरा group मिल जाएगा, इस group में मैं आपको daily basis पर, जो है MCQ practices कराता हूँ, जो के judiciary के और APO के perspective से बहुत ज़्यादा important है, plus इसमें मैं आपको current affairs चाहें, वो legal current affairs हूँ, या फिर आपके general current affairs हूँ, या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं, चाहें तो freshers के लिए, या फिर जो है आपके advocate, जो के experience advocate वाली हैं, उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती है, तो आप मुझसे यहाँ पर connect होकर आज का सारा content घटा कर सकते हैं, अब एक important बात कि अगर आप study IQ judiciary के live foundation batch 7 को join करना चाहते हैं, जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी हैं, और इसमें admission लेने की 9 October last date है, तो यह हमारा comprehensive plan है, जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी, वो भी 12 महिने में यह पूरा batch live रहेगा, और live classes में आप अपने teacherों से बात करके, discussion करके अपने सारे doubts को solve कर सकते हैं, अगर आप इस batch में admission लेना चाहते हैं, तो आपको APU का code use करना होगा, और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं, admission लेने का क्या procedure होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको Google पर जाना है, और Google पर जाकर सर्च करना होगा study IQ judiciary, जैसे ही आप Google पर जाकर आप सर्च कीजेगा, फोन से, लैप्टॉप से, टैप से, या फिर जो है सारी चीजों से, study IQ judiciary यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, जैसे ही आप study IQ judiciary को सर्च करेंगे, हमारी original website पर जाएगा, वहाँ पर आपको live foundation batch 7 का comprehensive plan देखने को मिलता है, 40,000 का ये batch है, इसको आप मात्र 24,999 में 24 मंत की validity के साथ ले सकते हैं, buy now के option पर जब आप जाते हैं, तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के तीन अक्षर का एक promo code डालना होता है, चाहें आप capital में डालें या small में डालें, A, P और U, मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है, APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे, 24,999 में ये live foundation batch आपको provide किया जाएगा, 24 मंत की validity के साथ में, इसके बाद buy now के option पर जाना होता है, इतने सारे payments के option आते हैं, जैसे ही आप जो है, इन में से किसी भी माद्यम का payment करेंगे, आपको live foundation batch 7 में admission मिल जाएगा, और ऐसे ही study IQ के जो है, हर मन्त में एक live foundation batch launch होता है, अगर आप भविस्च में, या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई वेन भविस्च में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रहा हो, तो आप जो है मुझसे मेरे telegram गूरूप पर या फिर instagram पर message करके, इन batches की जानकारी ले सकते हैं, हो सकता है कुछ बच्चे इस वीडियो को आज से 2 या 3 महीने बाद देखें, तो उनके लिए भी study IQ के पास live foundation batch है, जो बच्चे law colleges में है, उनके लिए भी आपके जो है 2 या 3 साल के program बनाए गए हैं, जिसमें आपको पूरा law 2 या 3 साल में complete कराया जाता है, mentorship भी मिलती है, hand return notes भी मिलते हैं, legal updates भी मिलते हैं, और आप अपने college time से ही तयारी कर सकते हैं, तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्यम से payment करके इस batch को join करेंगे, तो आपको APU के code को लगाने से, मतलब मेरे code को लगाने से, ये batch 24,999, 24 मंत की validity के साथ मिलेगा, प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है, that is called study IQ judiciary महापक, ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा, 54 से, कि when the police register a case regarding the commission of cognizable offense, the registration of case is under section 154 CRPC, 155, 156 clause 3, 190 CRPC, जब पुलिस संगे अपराद के संबन्द में मामला दर्ज करती है, तो मामले का पंजीकरण निम्न नुसार होता है, CRPC की धारा 154, 155, 156 या फिर 190, ठीक, जल्दी से इसका answer कीजिए, क्या पूछ रहा है आपसे cognizable cases में, अगर आपको FIR दर्ज करानी है, FIR की full form क्या है, first information report, first information report क्या है, पूरी तरीके से इसका नाम होता है, और इसमें सबसे पहले अगर कोई भी घटना घटेत हुई है, उससे related कोई cognizable offenses है, संगी अपराद है, तो उसका जो भी जिसके against वो घटना घटेत हुई है, वो व्यक्ति क्या करेगा, पुलिस स्टेशन जाएगा, और पुलिस स्टेशन जाकर, जिसने वो घटना की है, उसकी सूचना पुलिस वालों को देगा, और उसके बाद as per section 154 CRPC के according, अगर cognizable offense हुआ है, संगी अपराद हुआ है, तो पुलिस क्या करेगी, उस पर जो है, FIR को register करेगी, clear, तो यहाँ पर यह वाली बात हमको किस section में बताई गई है, यह बात हमको जो है बताई गई है, section 154 of criminal procedure code, 1973 के इस provision में, ठीक, तो 154 हमारा किस से relate करता है, 154 relate करता है, हमारा याद रखिएगा, कि FIR in the cognizable cases, ठीक, cognizable cases, संगी अपराद के बारे में, धारा 154 बात करती है, जब हम बात करते हैं, 155 की, तो हमें देखने को मिलता है, कि FIR in non-cognizable cases, ठीक, यहाँ पर जो है, non-cognizable cases में, FIR की बात की गई है, तो यह provision आपके दोनों ही JLO के perspective से, बहुत ज़्यादा important हो जाते हैं, ठीक, तो यहाँ पर आपको देखोगे, कि यह दोनों ही provision आपके most important provision है, और JLO में directly आपको ऐसे ही चुपके हुए मिलेंगे, ठीक, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, 154, 155 CRPC को जो है, को लेने से मना कर देता है, और आपकी FIR को नहीं register करा रहा, तो उस case में आपको देखने को मिलेगा, कि 156 clause 3 के according क्या किया जाएगा, 156 clause 3 के according जो है, जो भी हमारे magistrate साहब होंगे, वो police officer को क्या कर सकते हैं, police officer को order दे सकते हैं, कि वो किसी भी case को register करेगा, और उसकी investigation करेगा, clear, और जो चौथा section है, 190 CRPC, तो अगर हम बात करते हैं, किसकी 190, धारा 190 CRPC की, तो यहाँ पर clause 1 के according, हमें तीन चीज देखने को मिलती हैं, क्या-क्या वो तीनों चीज़े हैं, कहाँ पर लिखें, कि आप जो है, superintendent of police के पास जा सकते हैं, और अपनी FIR को register करा सकते हैं, लेकिन अगर तब भी आपकी FIR नहीं लिखी गई है, तो आप judicial magistrate को directly approach कर सकते हैं, किसमें, आपके section 190 clause 1 में, और तीन तरीके से judicial magistrate को अपनी information दी जा सकती है, सबसे पहले complaint, दूसरा police report पर, और तीसरा आपका होता है, कि वो inquiry भी कर सकते हैं, ठीक तो यहाँ पर नहीं, यह information की short form है, तो information दे कर भी, judicial magistrate साब को क्या किया जा सकता है, यह सारी चीज़े provide करा सकती है, और इसके basis पर, judicial magistrate साब क्या करेंगे, inquiry करेंगे, और इस inquiry के procedure में, वो अपना judicial mind लगा कर यह देखेंगे, कि अगर किसी भी व्यक्ती ने complaint की है, majestrate साब को, तो उसकी complaint कितनी सही है, उनको लगता है, कि वो complaint सही है, तो वो क्या कर सकते हैं, 156 clause 3 के according, किसी भी police officer को जो है, inquiry या investigation करने की power, दे सकते हैं, clear हुई इतनी बाद, तो यहाँ पर यह चारो ही section, आपके लिए बहुत ज़्यादा important है, अब तक का समझ में, आया या नहीं आया, इतना बता दो, क्योंकि अगर अब तक का समझ में, नहीं आया, तो आज की class लेने का, कोई भी फाइदा नहीं निकलेगा, जल्दी से बताइए, अब तक यह चीज, जो मैंने आपको, F.I.R. के respect में समझाई है, वो समझ में आई है, या नहीं आई है, हाँ या ना, यस, आ गया, तो अगर समझ में आ गया है, तो आज की class बहुत ज़्यादा, दिल्चस्प रहने वाली है, आज आपको बहुत मज़ा आने वाला है, 154 से लेकर, 160 तक ही कराऊंगा, लेकिन बहुत ही सिद्दत से, और जो है, पूरे, अच्छे तरह कैसे concept को समझा के कराऊंगा, ठीक, फटा-फट से session को like करो, अब भी सारे लोगों ने like नहीं किया है, सब free में पढ़ने आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है, कि आप session को like भी न करके जाएं, आपको phone में आपने चला रखा है, मैं यह पता है, आपने laptop में चला रखा है, मुझे पता है, please like and share the session, जादा से जादा लोगों को share किया करो, अपने telegram groups में, जिससे कि JLO की free classes का, सारे लोगों को फाइदा हो सके, clear हुई इतनी बत, अब आते हैं हम जो है, इस FIR के concept पर, first information report, is a written document, prepared by the police officer, when they received information, about a commission of cognizable offense, पहले इतनी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, प्रिथम सूचना report, FIR का एक लिखिक दस्तावेज है, जिसे पुलिस द्वारा तब तयार किया जाता है, जब उन्हें किसी संगे अपरात को घटे थोने की बारे में सूचना मिलती है, अब देखिए, यहाँ पर situation कौन सी है, पहले concept समझने की कोशिश करो, ठीक, concept क्या है, यहाँ पर आपका एक offense commit होता है, offense commit होने के बाद में, याद रखेगा, जो भी victim है, जिसके against में वो offense हुआ है, वो क्या करेगा, वो police station जाएगा, और police station में जाकर बोलेगा, कि मुझे F.I.R. करनी है, अब उसको नहीं पता, cognizable offense है, या फिर संगी अपराद है, आसंगी अपराद है, non-cognizable offense है, ठीक, क्योंकि नॉर्मल व्यक्ति को क्या, उसको नहीं पता होगा, कि cognizable case है, non-cognizable case है, इसी वज़े से, यहाँ पर, जब वो police station पहुँचा, तो उसने कहा, कि मुझे F.I.R. करनी है, और जर्नली आम तोर पर लोगों को, जो law से related नहीं है, उनको पता है, कि 114 में हम F.I.R. कर सकते हैं, जब यह भाई साब यहाँ पहुचेंगे, और police station में जाने के बाद, इनसे police पूचेगी, कि आपके साथ कौन सा अपराद हुआ है, तो यह बताएंगे साब, मेरे साथ ऐसे ऐसे दुरगटना हुई, मेरे साथ ऐसे ऐसे किया गया, तो उसके बाद यह police officer की responsibility है, कि वो rule book में जाकर देखेगा, कि जो भी offense इनके साथ हुआ है, वो cognizable है, या फिर non-cognizable है, अगर वो cognizable है, तो वो जो है क्या करेंगे, 154 के according उनकी FIR लिखेंगे, और अगर वो non-cognizable है, ठीक, तो non-cognizable cases में, 155 के according जो है FIR को register किया जाएगा, ठीक, इतनी चीज़ clear हो गई आप लोगों को, ठीक, अब यहाँ पर क्या होगा, इतनी बाद समझ में आई, हाँ या ना, इतनी चीज़ समझ में आई, अब देखिए, क्या कह रहा है, कि जब यह FIR register कर ली जाएगी, उसके बाद police officer को क्या होगा, आप FIR में माल लीजे, मैं थाने में पहुंचता हूँ, एक तो मैं विक्टिम हूँ, मेरे खिलाब कोई offense कमिट हुआ है, तो उस टाइम पर मैं वैसे ही घबराया हुआ हूँ, तो मेरे को क्या वो जो officer है, वो पहले आपको बिठाएगा, और आपसे सारी जानकारी लेगा, जानकारी लेने के बाद, वो अपना जो FIR register होगा, ठीक, तो उस FIR register में क्या करेगा, उसकी complaint को register करेगा, और जैसे ही वो complaint register हो जाएगी, police officer जो भी उस FIR को लिखने के लिए, उस थाने में बिठाया गया है, उसकी ये duty होगी, कि जो भी आपने बताया है, उस चीज़ को आपको बोल कर सुनाएगा, जब आप उसके, जो आपने बोला है, और उसमें, जो उसने बिल्कुल वैसे ही लिखा है, और आप उसको सुन लेंगे, उसके बाद वो जो है क्या करेगा, आप से उस पर सिगनेचर कराएगा, अब देखिए, CRPC के प्रोस्पेक्टिब में अगर हम बात करें, तो बहुत तरीके की हमें डाइरी देखने को मिलती है, पहली होती है केस डाइरी, दूसरी होती है स्टेशन डाइरी, एक होती है रिपोर्टिंग डाइरी, तो ये सारी डाइरी या जो है 172 के तहट बताई जाती है, जब 172 आएंगे तब इसको डिसकर्स करेंगे, ठीक तो डाइरी के बारे में अभी डिसकर्स नहीं करना है, वो मैं 172 के साथ मैं आपके साथ डिसकर्स करूँगा, इनवेस्टिगेशन की एक रिपोर्ट बनाई जाती है, इसको क्या बोलते हैं, इसको पुलिस रिपोर्ट बोलते हैं, और एस पर सेक्शन 173 के एक직र्स की जो रिपोर्ट होती है, वो पुलिस रिपोर्ट की final copy किसको judicial magistrate साब को दी जाती है investigation करने के बाद में तो यहां तक जैसे माल दीजिए FIR के बाद यहां तक पुलिस ने क्या किया अपने जो है पूरी तरीके से investigation की और इसके बाद जो final report है वो किसको दे दी judicial magistrate साब को दे दी तो judicial magistrate साब क्या कर रहे है अब judicial magistrate साब के सामने क्या हुआ judicial magistrate साब के सामने यहां पर यह report submit की गई तो यहां से judicial magistrate साब ने determine करना शुरू किया कि भाई इस FIR में कितना दम है पूलिस की जो investigation report है वो कितनी सही है और क्या इसके basis पर कोई भी case बन पाएगा या नहीं बन पाएगा ठीक तो यहां पर judicial magistrate साब ने क्या किया judicial magistrate साब ने पुलिस की अब देखिए FIR को register होने के बाद जब तक पुलिस ने final report summit की इस stage को बोला जाता है क्या investigation याद रखिएगा बेटा बहुत ही important concept बता रहा हूं पूरा CRPC यहीं पर समझ में आ जाएगा और सारे sections यहीं पर समझ में आ जाएगे ठीक उसके बाद यहां से जैसे ही final report summit हुई और magistrate साब ने अपना judicial mind apply करना स्टार्ट किया उसके बाद उन्होंने यहां तक जो है क्या पाया यहां तक यह पाया के हां भाई केस बनता है और इसमें क्या-क्या जो है charges किस party के उपर लगने चाहिए तो judicial magistrate साब ने बस अपना judicial mind apply किया है इस पूरे process को इनोंने framing of issue नहीं किये है charge frame नहीं किये है किसी भी व्यक्ति के उपर समझे charge framing नहीं किया magistrate साब ने तो वहां तक क्या समझा जाएगा वहां तक यह समझा जाएगा कि magistrate साब इस stage पर inquiry कर रहे हैं तो यह क्या होगी inquiry magistrate साब के द्वारा की जाएगी और investigation किसके द्वारा की जाएगी investigation हमारी जो है हमेशा police officer के द्वारा की जाएगी यह दो question बहुती ज़्यादा important है JLO के लिए पूछे जाएगे कि investigation किसके द्वारा की जाती है तो police के द्वारा की जाती है और inquiry किसके द्वारा की जाती है magistrate साब के द्वारा की जाती है दोनों question समझ में आ गए अब आईए अपने तीसरी बात पर जहां पर अब इसको थोड़ा सा rough करते हैं तब ही जो है आपको इसमें समझ में आएगा इतना space नहीं है यहां चाहँ दूसरा pen यूज कर लेते हैं रफ करने की requirement नहीं है अब देखिए यहां पर आजाएए दुबारा से और हम जो है अब green pen को इस्तमाल करेंगे यहां से judicial magistrate साब ने क्या किया यहां से judicial magistrate साब ने अपना cognigence लिया और charge framing कर दी charge framing करने के बाद जो है जैसे ही charge framing होगी यह सारी stage क्या कहलाएगी trial की stage कहलाएगी और यह trial की stage कैसे रहने वाली है अब यहां पर दोनों party को जो मैंने summons बताया था उस तरीके से सूचित किया जाएगा summons करके बुलाया जाएगा और फिर जो है दोनों party को अगर party नहीं आती है तो उनके against barant बेजे जाएगे और तब भी नहीं आती है तो जो है commission issue करके उनकी property को जबत कर लिया जाएगा और तब भी नहीं आते हैं तो उनको abscondor घोसित कर दिया जाएगा बगोडा घोसित कर दिया जाएगा clear तो इस तरीके से यह क्या होगा अब यहां पर trial का procedure होगा यहां पर दोनों party आएंगी अपने witness लाएंगी और अपनी सारी चीज़ें यहां पर जो है क्या करने वाली है सारी चीज़ें यहां पर पूरी तरीके से discuss करने वाली है दोनों के वकील contention अपना अपना रखेंगे और उसके बाद final stage होती है हमारी क्या उसके बाद जो judicial magistrate होंगे वो अपना क्या देते है निरने देते है जिसको judgment बोला जाता है clear तो यह जो हमारा procedure है यही CRPC का पूरा procedure है और इसी के उपर पूरा CRPC गूमता रहता है अगर यह matter जो है code of session में जाएगा तो 225 से लेकर 237 तक डील करेंगे warrant cases में जाएगा तो 238 से लेकर यही पूरा procedure CRPC का है और इसी पर बच्चा पूरी CRPC निर्धारित है तो यहां सुरू कहां से हो रहा है offense लेकिन पहली बार जो है हमारी investigation agency police का और judicial magistrate का रोल कवाया जब हमारा FIR register किया गया और अगर police FIR register करने से या फिर officer in charge of police अगर आपकी FIR को लेने से लिख रहे हैं तब आपके पास ये power होती है कि आप जो है उस district के superintendent of police को ये information पहुचा सकते है कि भाई मेरे साथ ये दुरगटना घटे थुई है और इस पर जो यहां के SHO साब है या officer in charge of police है वो मेरी FIR को नहीं ले रहे हैं और अगर ये FIR आपने कहां तक ये बात आपने superintendent of police SP तक पहुचा दी तो SP साब खुद से क्या करेंगे खुद से FIR लिखें खुद से जो है एक जो भी उसका officer in charge of police station होगा उसको ये provide करेंगे कि इस बेक्ति की FIR लिखी जाए और इसका investigation आगे बढ़ाय जाए अगर ऐसा नहीं होता है अगर ऐसा नहीं होता वो police officer नहीं मान रहा है तो इस cases में SP साब उसी rank किसी भी बंदे से केस को चलाने की और investigation करने की कहेंगे इतनी बात clear हुई आपको पूरी तरीके से तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाता हूँ कि यहाँ पर आप समझने की कोशिस कीजिए कि यह जो है SP के पास जाएंगे और अगर SP साब भी नहीं सुन रहे हैं तब हम जो है judicial magistrate साब के सामने जाते हैं और judicial magistrate साब से जो है request करते हैं कि भाई हमारी जो है application को complaint को information पर आप जो है क्या करिए cognigence लीजिए clear तो यहाँ पर यह सारी चीज़े हमें देखने को मिलती हैं अब इतनी चीज़ अगर आपको समझ में आई हो तो मुझे एक बार thumbs up कर दो और बता दो फिर मैं आगे आपके लिए इस class को continue करता हूँ is it okay आ गया समझ में आ गया एक बच्चे ने कहा सर आ गया बागी लोगों को नेहा जी पूछ रही है सर डेली यही class इसी time पर होती है बिटा साइद इसी time पर होती है मैं तो इसी time पर लेता हूँ आज आप पहली बार नए आए है class में इस बच्चे से आपको यह देखने को मिल रहा है मेरी timing छे से साड़े साथ या सवा साथ तक रहती ही रहती है clear moving ahead अब आते हैं next question पर एक police officer is bound to register an FIR upon receiving any information relating to commission of cognizable offense under section 154 CRPC it was observed by the supreme court in the case of क्या कह रहा है एक police अधिकारी CRPC की धारा 154 के तहत संगे अपराद के घटे थोने पर संबंदित कोई भी सूचना प्राप्त होने पर FIR दर्ज करने के लिए बाद दे है के मामले में सुप्रीम कोट ने किस में यह held किया है option number A ललिता कुमारी वर्सेज यूपी राज कल्यान कुमारी वर्सेज यूपी राज तो आपको इसका सही आंसर देना है ठीक जल्दी से बताइए अब देखो यहां पर हमारा ओनरेबल सुप्रीम कोट का ललिता कुमारी वर्सेज यूपी का एक लैंडमार्क डिसीजन आया जहां पर ओनरेबल सुप्रीम कोट ने कहा कि पुलिस ओफीसर के पास अगर कोगनीजेबल केसिस की कोई भी इनफॉर्मेशन आती है तो उनको जो है मैंडिटरी एफ आई आर को रजिस्टर करना ही करना होगा पहले पुलिस वाले ऐसा इस एफ आई आर को क्यों नहीं रजिस्टर किया करते थे इस चीज़ को समझेए फिर आपको लिलिता कुमारी का ये केस समझ में आएगा यहाँ पर स्पैसिफिक गाइडलाइन्स दी गई हैं हमारे एफ आई आर को रजिस्टर करने के लिए ठीक तो यहाँ पर बहुत सारी पुलिस चौकी भी हैं और उसके þाने के अंदर एक जो है क्या आता है थाने के अंदर जो यहाँ पर आफीसर इन्चार्ज ऑफ पुलिस इस्टेशन होगा उसके अंदर इतने सारे एरिया आते हैं अब यहाँ पर कोई भी छोटे मोटे crime जो है घटे तो रहे हैं तो इसकी information पबलिक कहां लेकर आएगी पुलिस station में लेकर आएगी और जब पबलिक पुलिस station में इसकी information लेकर आएगी तो police officer की यह duty है कि अगर cognizable cases है संगी अपराद है ठीक तो संगी अपराद में उसको जो है FIR को register करना पड़ता था और पुलिस वाले इसलिए register नहीं करते थे क्योंकि यह जो area है इसमें बहुत सारे essay offenses है जहां पर वो पार्टियों का पार्टियों का हर एक जो है quarterly basis पर या monthly basis पर district magistrates आपको क्या करने पड़ती है district magistrate और executive magistrate को area की पूरी information देनी होती है कि भाई उनके area में एक महीने में कितने cognizable offenses हुए कितने non-cognizable offenses हुए अगर किसी भी area के cognizable offenses में बड़ोतरी पाई जाती है तो जो officer in charge of police station होता है कौन officer in charge of police station जिसको आप जो है क्या SHO बोलते हो थानेदार उनका जो है transfer कर दिया जाता है और government भी इसी तरीके से जो है हर एक area से data collect करती है कि कितने FIR हुए एक छेत्र में और ये कितने दिन के अंद हर एक cognizable cases में FIR को police वाले नहीं लिखा करते थे और इसी तरीके से state government पूरे state का data magistrate और executive magistrate के थुरू हर एक area का even though हर एक police चौकी का ठीक police चौकी का भी data एकटा करवाती है कि case area में कितना crime है और इसी बज़े से जो है police officer हमेशा FIR लिखने को जो है क्या करते थे मना करते थे और matter को वहीं पर खतम कराने की कोशिस करते थे क्योंकि उनके crime उनके जो area है उसका crime rate increase हो जाएगा crime rate increase हो जाएगा तो totally क्या होगा totally जो है उनको पूरी तरीके से जो है transfer लेना पड़ेगा अगा government के पास data जाता है तो इसका मतलब यहीं हुआ कि उस थाने के जो control है वो इतना सक् प्रसासन इतनी actively वहाँ पर काम नहीं कर रहा है जिस वएसे crime की घटना बढ़ती जा रही है इसी loophole को छुपाने के लिए F.I.R. संगी अपराद में 2013 से पहले नहीं ली जाती थी लेकिन हमें देखने को मिलता है कि 2013 में एक important judgment आती है किसकी ललिता कुमारी versus state of UP 2013 और सुप्र अपराद घटित हुआ है मतलब cognizable cases उसके against में हुए है तो उसकी जो है क्या उसकी F.I.R. पुलिस को लिखना mandatory होगा आप जो है उसको deny नहीं कर सकते तो option number A most most important question जो की J.L.O. में चिपका हुआ मिलेगा 154 से ठीक है समझा गया तो यहाँ पर इस question को लिख लो 154 के ऊपर और इसमें honorable Supreme Court of India ने कई guidelines दी है एक बार Google पर जाकर search करिएगा कि ललिता कुमारी case की important guideline क्या है कॉगनी जेवल cases में compulsory F.I.R. को register कराने के लिए और उनको भी एक बार rate कर लिजेगा उससे भी कभी कभी question आ जाता है moving ahead यार अब थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि दो ही investigation under the court of criminal procedure is conducted by police officer only both police and the court the court only the police officer under the discretion of court of session और the high court दंद प्रकिया सयता 1973 के तहत जाच द्वारा संचालित की जाती है केवल पुलिस और नियाले दोनों के द्वारा केवल नियाले या फिर सस्त नियाले या उच्छ नियाले के वेवे के तहत ये की जाती है clear तो अब यहाँ पर आ इसका गलत आंसर आना नहीं चाहिए लेकिन सबसे पहले बच्चे नहीं आंसर की शुरुवात की है option number C question समझ में नहीं आया या question पढ़ा नहीं option C कैसे answer हो जाएगा सुरेंदर जी you are the old student of the classes तो आप इसका C answer कैसे कर सकते हैं क्या कह रहा है investigation किसके द्वारा की जाएगी अभ भी आंसर गलत आ रहे हैं police officer और court दोनों investigation कर लेंगे अरे court तो inquiry करता है भाईया court कब से investigation करने लग गया concept को नहीं समझ रहे हो और फिर कहोगे कि sir कुछ जो है समझ में नहीं आया ये diagram समझाया था तब सब का ध्यान कहा था बताना ज़रा मुझे ये जब diagram समझाया था कि FIR होन अनने time तक हम जो है इसको inquiry कहेंगे और कब जो है इसका trial कहेंगे बताइए c answer कैसे होगा भाई investigation का जो process है वो police के द्वारा ही किया जाएगा CRPC के procedure में inquiry हमेशा judicial magistrate करेगा पुलिस नहीं कर लेगी जाकर inquiry magistrate के व्याव पे और trial हमेशा judicial magistrate के सामने conduct किया जाएगा ये तीन concept है और तीनों question हमेशा से ही जो है most important question है clear moving ahead next question पर आते हैं next question हाँ इसी question का answer करते हैं तो investigation किसके द्वारा की जाती है CRPC में investigation हमेशा police के द्वारा CRPC में की जाती है याद रखना option A जो है क्या हो जाएगा option A is the correct answer of this question बहुत ही easy question है और ऐसे question के जब गलत answer आप लोग देते हो तो बहुत ज़्यादा disappointment होती है अभी मैंने 20 minute बस एक ही चीज समझाई थी कि CRPC का case stage पर कौन काम करने वाला है उसी से question है और वो भी गलत है चलो answer चलो next question पर चलते है section 156 of CRPC empowered the police officer of police station to investigate a case in his territorial jurisdiction without the order of magistrate in the offense of cognizable cases in nature the officer may also initiate a investigation on the order of the magistrate empowered under section 190 दो चीज समझो अब यहाँ पर दो चीज क्या समझनी है CRPC की धारा 156 police station प्रवारी अधिकारी को अपने छेतर अधिकार में किसी छेतर के मामले की जाच magistrate के आदेश के बिना देने का अधिकार देती है मतलब अगर संगे अपराद है तो संगे अपराद में police के पास यह अधिकार होगा कि भाईया वो directly जाकर investigation कर सके without the permission of judicial magistrate clear तो option number A इसका सही जवाब है दूसरी बात कहरा कहरा है कि यह अपराद संगे प्रकतिका है और अधिकारी दारा 190 के तहट प्राप्त magistrate के आदेस के बाद जाच शुरू कर सकता है मतलब जब police ने आपके cognizable cases में FIR नहीं लिखी उसके बाद आप complaint करके magistrate साब के पास पहुँच गए और magistrate साब ने जो है क्या किया police को यह निर्देस दिया कि आप इस case में investigation करिए क्या करिए जाच करिए तो inquiry इसका सही आंसर नहीं है option number a सही आंसर है कि investigation हमेशा police के द्वारा की जाएगी चाहें वो direct start करतें cognizable cases में या फिर आप magistrate के थुरू जाकर जो है अपना investigation 190 की application लगाकर magistrate उनको 156 का आदेस देगा चलो answer next question हिंदी वाले बच्चों का answer C होगा वा भाई वा दंड प्रेक्रिया सहेता 1973 के तहत जाच द्वारा संचालित की जा सकती है जाच किसके द्वारा की जा सकती है CRPC में बताएं जड़ा एक बार पहले हिंदी वालों कोई देखते हैं जाच कौन करेगा भाई सब हिंदी वाले जो कह रहे हैं option number C होगा एक बार उसको आ जाईए फटापट से जाच किसके द्वारा की जाएगी नियाले के द्वारा जाच की जाती है जो बच्चे comment में लिख रहे हैं कि जड़ हिंदी वालों के लिए C answer होगा जाच investigation और सिर्फ पुलिस के द्वारा की जाती है किसके द्वारा की जाती है समझ लों इन चीजों को याद रहेंगी और हमेशा काम आएंगी inquiry की जाती है मजिस्टेट साब के द्वारा ठीक है ऐसे JLO में एक rank लाने का सपना लेकर बैठे हुए है बिटा महनत करो समझाया है समझो कुछ कह रहा हूँ उसको बार बार बता रहा हूँ यही question सेम पूछा जाएगा paper में तब गलत करके आओगे तो negative marking है JLO में चलो A is the correct answer 156 का मैंने explanation दे दिया दो चीज़े 156 में बताई गई है दोनों चीज़े बहुत ज्यादा important है कि अगर ऐसा कोई case है जहाँ पर हमारे police station के in charge को क्या मिला है Cognizable cases की information मिली है तो वो FIR करेगा ललिता कुमारी की guidelines को follow करेगा और उसमें investigation जो है क्या without the permission of magistrate start कर सकता है दूसरा कि अगर parties जो है इन parties 190 में पहले magistrate साब के पास गई और उसके बाद magistrate साब ने order किया है तब भी जो है police officer क्या करेगा पुलिस officer उसकी investigation करेगा ये दोनों ही important question है प्रलेम्स prospective से चलिए आगे आईए इन inquest report must contain the name of the accused, the apparent cause of the death, the details of the weapon, the details of the incident एक जाच report में सामिल होना चाहिए आरोपियों के नाम, मिरत्य का इसपस्टी करण, हत्यारों का विवरण या फिर घटना का विवरण ठीक ये चार चीजे आपको पूछी गई है, inquest report का कोई मुझे section बताएगा कि inquest report कि section में होती है inquest report का आप मुझे section बता सकते है inquest report के inquest report बताता हूँ क्या होता है, देखो inquest report क्या होती है, सबसे पहले ये समझिए ठीक, तो यहाँ पर ठीक, तो यहाँ पर क्या लिखा है, कि inquest report में क्या contain किया जाएगा the name of the accused, the apparent cause of the death, the death of the weapon, the details of the weapon, the details of the incident तो inquest report क्या होती है, जाच report में निमलिकित विवरण, मिरत्यु का इस पस्टी करण लिखा जाता है मिरतक के सरीर पर पाए गए घाव, फैक्चर, चोट, या चोट के किसी अन्य, द्रस्मान, चिन का विवरण, या फिर चोट के निसान कैसे लगे, इसका आकलन किया जाता है तो inquest report का मतलब है, inquest report include the following details, सबसे पहले, the apparent cause of the death, कि death किस कारण से हुई है, यह हमें जानना है उसके बाद में क्या-क्या और लिखा जाएगा कि death का कारण तो जाल लिया, cause of death हमने जो है क्या, cause of death, cause of action, death का हम जो है जान चुके हैं और उसके बाद description of wound factors versus or any other visible sign of injury found in the diseased body, या पिर ऐसी सारी चीज़ें, जो के diseased मरे हुए व्यक्तिकी body पर visible होंगी, उसकी भी report बना कर जो है, उसमें submit की जाएगी assignment assessment to how the marks of inquiry seems to have been inflicted, और इसके बारे में, इन सारी चीज़ों के बारे में, जो है, हम जो है, क्या करेंगे, inquest report बना कर देंगे, जहाँ पर judicial magistrate को बताये जाएगा, कि किस तरीके से क्या होगा, किस तरीके से इस व्यक्तिकी मिरत्यों होई है, तो यहाँ पर आपको option number B, जो है, इसका सही answer हो जाएगा, the apparent cause of the death, मिरत्यों का इस पस्ती करण का कारण पूरी तरीके से judicial magistrate को बताये जाता है, और जिस report में, इन सारी चीजों को लिख कर बताये जाता है, उसको जो है, हम inquest report कहते है, clear, तो option number B, जो है, इसका बिलकुल सही जवाब है, moving ahead, next question, which one of the following cases is related to defective investigation देखिए, क्या कह रहा है, अब defective investigation की बात कर रहा है, निम लिखिश में से कौन सा मामला, दोशपूर जाच से संबंदित है, option A, D.K. बासू वसे स्टेट ऑफ बैस बंगाल, जहीर, अभीवुल्ला, सेक वर्सेस स्टेट ऑफ गुजरात, साक्षी वर्सेस यूनियन ऑफ इ भारत संग, ठीक, तो यहाँ पर क्या पूछा है, यहाँ पर आप से पूछा गया है, कि defective investigation से related कौन सा केस है, जल्दी से बताइए कि defective investigation से related कौन सा केस CRPC का important है, ठीक, तो यहाँ पर जब भी हम बात करते है, defective investigation, ऐसी investigation, जहाँ पर पूरी तरीके से तथ्यों को एखटा कर के final report में नहीं submit का किया गया है, और जो final report है, वो उस investigation की वये से पूरे conclusion पर नहीं पहुचवा रही है, judicial magistrate को उसमें charge frame करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो ऐसी सारी चीजों को क्या बोला जाता है, defective report बोली जाती है, और defective investigation बोली जाती है, और इस दोस्प clear हुई इतनी बात, moving ahead, next question पर चलते है, in relation to FIR, which one of the following statement is not correct, क्या कह रहा है, in relation of FIR, which one of the following is not correct, FIR के संदर्म में निमलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है, ठीक, question बता दिया, सबसे पहले, it is not a substantive piece of evidence, it merely marks of beginning of the investigation, it cannot be used as a previous statement for any purpose, the informant need not to be an eye witness, ठीक, ये कोई भी ठोस्वूत नहीं है, ये महज एक जाच की सुरुवाद का प्रतीक है, इसे किसी भी उद्देश के लिए पिछले कतन के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता, सूचना देने को चस्मदीद गवा होना जरूरी, गवा होना जरूरी नहीं ह हुआ है, वो व्यक्ति आई विटनेस ही हो, ये जरूरी नहीं है, ठीक, क्लास इस ओबर, प्रेड़ना सरिवास्तब, क्लास इस कंटीनिव, ओबर तो नहीं हुई, कौन सा यहां पर is not a correct answer, कौन सी चीज यहां पर सत्य नहीं है, असत्य कतन बताना है आपको इसका मतलब, जो आपका जो, क्या है, not correct answer इसमें आपको बताना है, ठीक, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा, it cannot be used as a previous statement for any purpose, इसे किसी भी उद्दिश के लिए पिछले कतन के रूप में उप्योग नहीं किया जा सकता, ठीक, लेकिन आपको मैं बताता हूँ, जब भी CRPC में, investigation officer, जो भी हमारे IO होते हैं, किसी भी case के, उन IO's को क्या होता है, उन IO's को देखा जाता है, कि यह सारे IO क्या करेंगे, यह सारे IO जो है, बहुत सारे cases को deal करते हैं, और CRPC के according क्या चलता है, एक case को बहुत सालों तक चलाया जाता है, और एक case को बहुत सालों तक चलाया जाता है, तो वो ज सारा से अपनी memory को recall करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं contradiction के लिए इस्तमाल की जा सकती है ठीक तो यहाँ पर लिखा हुआ है option 3 में कि it cannot be used as a previous statement for any purpose this statement is totally wrong ठीक तो यहाँ पर यही question आपसे पूछा था कि इन में से कौन सा information का FIR का correct नहीं है clear तो option C जो है इसका बिल्कुल सही जवा moving ahead next question पर चलते हैं every information relating to commission of cognizable offense shall be signed by अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है कि वो सारी संगे अपराद से घटेद होने के कारण संबंदित प्रतिक सूचना पर हस्ताक्षर किये जाएंगे option a person giving it option b the officer in charge of police station to whom such information is given तीसरा दा investigating officer चौथा the concern magistrate इसे देने वाले व्यक्त पुलिस station का प्रवारी अधिकारी जिसे ऐसी जानकारी दी गई है जाच अधिकारी या फिर संबंदित magistrate आप संगे अपराद मतलब commission of cognizable की information अगर police officer को दी जाती है तो वो किसके दौरा दी जाएगी जो भी व्यक्ति है या उसके relative है उसके दौरा और वहाँ पर हमारा जो भी officer in charge of police station होगा कोगनी जेबल cases में FIR मतलब संगे cases में संगे अपराद में FIR लिखने के लिए bound होगा और वो FIR जब लिखी जाएगी तो वो जो है writing में लिखी जाएगी और FIR diary, FIR register में लिखी जाएगी और उसके बाद जिसने वो information दी है उस व्यक्ति से उसके signature कराए जाएगे इसी officer in charge of police station या फिर जो भी FIR recorded करने वाला police officer authorized होता है वो इस information को क्या करता है पढ़के सुनाता है कि जैसे आपने बताये था इस तरीके से मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें लिख दी है अब आपको इस पर जो है क्या करना है अपने हस्ताक्षर करने हैं ठीक तो option number A जो है इसका ब बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई है एक सेकंड का pause लेते हैं और एक 30 सेकंड का pause है जस्त आपसे question पूछना है कि इतनी चीज़ें आपको समझ में आई जो मैंने पढ़ाई है इतनी चीज़ें आपको समझ में आई जो मैंने पढ़ाई है इतनी चीज़ें आपको समझ में आ पहले पढ़के आये थे मैंने Saturday को बताया था कि मैं यहाँ पर आपको यह सारी चीज़े cover कराने वाला हूँ हम procedure को start करने वाले हैं क्या आपने पढ़ा था और जो भी मैं नई चीज़ बता रहा हूँ वो चीज़ आप अपने bare act में लिखते भी चाहिए no doubt till now जो बच्चे पहले से पढ़के आये होंगे जिनको सिर्फ मैंने bare act read करने के लिए का था I hope उनको कोई भी समस्या नहीं आ रही होगी चाहें वो हमारे हिंदी के student हो चाहें वो हमारे English के student हो clear clear और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब हम जो है क्या इस question के आगे चल answer of this question ठीक every information to the commission of cognizable offense if given orally or orally to an officer in charge of a police station shall be reduced to writing by him or under his direction and be read over to the informant every such information whether given in writing or reduced in writing as aforesaid shall be signed by a person given it ठीक यहां पर कोई बच्चा उससे पूच रहा था कि यहां इसमें लिखा हुआ है कि वो परसन जो है क्या उससे sign नहीं कराया जाएगा कहां पर लिखा है वेटा यह साइद bare act का ही section 154 का ही पूरा मैंने यहां पर copy किया है तो यह 154 clause 1 है मैं आपको बता रहा हूँ bare act खोलो जो बच्चा मेरे को बता रहा था कि sir आप एक बार 154 clause 1 को read करिए वहां पर ऐसा नहीं लिखा है 154 clause 1 की यह language है जो मैंने आपको यहां पर बता दी है अब देखिए इसको एक बार interpretate कर लेते हैं बहुत ही interesting चीज़े हैं जहां पर इससे भी बहुत सारे question बनते हैं every information relating to commission of cognizable offences इतना पढ़ना है बस ठीक है संगे अपराज से घटित होने वाले संबंदित प्रतेक जानकारी ठीक यह दे किसी police station के प्रवारी अधिकारी को मौखिक रूप से दी जाती है ठीक अब पहला point समझिएगा यहां पर इसको मैं interpretate कर रहा हूँ बहुत important है ठीक के अगर कोई भी cognizable offence की information किसी भी किसको officer in charge of police station को दी जा रही है पहली बात दूसरा shall to be reduced in writing by him or under his direction ठीक दूसरी बात कि अगर वो अधिकारी को orally बताई जा रही है तो उसके निर्देसा अनुसार उसको लिखित में या तो वो खुद लिखेगा या फिर किसी भी अपने junior को लिखने के लिए कहेगा उसके बाद में and we read over to the informant और जिसने वो सूचना आप तक पहुँचाई है आपको दी है clear उसका क्या किया जाएगा य उसको राइटिंग में लिखने के बाद उसको वापस से पढ़के भी सुनाया जाएगा कि आपने यह यह कहा है क्योंकि यह सारी चीज़े कोट में बहुत ज्यादा important हो जाती है उसके बाद weather given writing or reduce to be writing as aforesaid जब वो सारी information बता देगा जब वो सारी जानकारी देदेगा तो उ shall be signed by a person अब जिसने वो जानकारी दी है यहां shall word का use है shall word का use है मतलब जिसने वो जानकारी दी है उस व्यक्ति के उपर यह mandate है कि वो उस FIR को लिखाने के बाद जब उसको writing में reduce कर दिया जाएगा तो उस पर अपने signature करेगा ही करेगा clear हुई इतनी बात यहां पर हिंदी वाले पड़ें तो चाहे वह लेखेत रूप में दी गई हो या फिर पूरवक रूप में दी गई हो उसे देने वाले व्यक्ति के हस्ताक्षर कराए ही जाएंगे अगर आप FIR अपने ही जो है application में लिख कर ले जाते हो और उसको देते हो तब भी वो उसको FIR register में writing में as it is में आप से तब भी जो है उस register पर sign कराएंगे clear and the substance thereof shall be entitled in the books to be kept in such officer in such form as the state government may be prescribed in this behalf इसका मतलब क्या है कि जो diary police station में cognizable cases में FIR को लिखने के लिए state government ने दी है उसी पर फॉर्मा पर ये सारी चीज़ें लिखी जाएंगी उसके अलाबा यहां पर जो है क्या उसके अलाबा यहां पर कोई भी information ये power नहीं है किसकी police officer की कि वो किसी दूसरे register पर लिख ले अगर संगे अपराद से related कोई भी मामला उसके पास लाया जाता है तो clear ये है section 154 का clause 1 और clearly लिखा गया है कि sign करना mandatory है shell word का इस्तमाल किया गया है shell word का मतलब होता है कि जो भी चीज लिखी गई है उसको comply कराना बहुत ज्यादा important है clear हुई इतनी बात अब आपको एक काम करना है may और shell में difference पता है may word का और shell word का क्या मतलब है law में may word का मतलब है जहाँ जहाँ पर may लिखा गया है किसी भी व्यक्ति के लिए या किसी भी court के लिए तो court चाहे तो वो काम कर ले नहीं चाहे तो उस काम को नहीं करे ये depend करेगा जहाँ पर court के साथ may word का इस्तमाल किया गया है जिस भी authority के लिए may word का इस्तमाल किया गया है उस चाहे कोई भी law हो तो उनकी ये discretion है कि वो चाहें तो उसको कर लें नहीं चाहें तो उसको मना भी कर सकते हैं लेकिन जो word shell होता है बेरेक्ट का जहां जहां पर word shell का इस्तमाल किया गया है इसका मतलब कि जिस authority के लिए जिस court के लिए वो काम कहा जा रहा है वो किया जाना mandate है क्या है mandatory वो काम उनको करना पड़ेगा ये जो है shell word का meaning होता है वरना क्या होगा वरना जो है 360-361 में वो सारी proceeding क्या होंगी wishyate कर जाएंगी क्या होंगी wishyate कर जाएंगी ठीक तो यही may और shell का difference होता है जो आपको law पढ़ने से पहले आना चाहिए और इनी छोटे छोटे words को interpretate करने के बाद समझने के बाद हम ये समझ सकते हैं कि आप इस तरीके से law को पढ़ते हैं clear हुई तो 154 clause 1 में ये सारी बात of view से बहुत जादा important है आगे चलते हैं next question पर whether investigation based upon two FIR relating to the same incident is permanent under the law क्या एक ही घटना से समझने दो FIR के आदार पर जाच कानून के तहत सुईकार है option a yes but the different investigation agency दूसरा no option c yes even by the same investigation of agency option d no after forwarding report under the section 173 clause 2 on the previous occasion ठीक चारो हिंदी वाले अपने options को पढ़ ले अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर एक ही incident में दो FIR कर दी गई है तो क्या इस case में वो दोनों FIR को सुईकरती दी जाएगी या फिर नहीं दी जाएगी ठीक यह चीज आप से यहाँ पर पूछी गई ह और आपको directly यहाँ पर यह सारी चीज़ें बतानी है क्या option होगा इसका बताएं जल्दी से आंसर दीजे भाई नेहा जी सर आपके classes recorded पहले से available है बिटा मैं आपको इंडियन constitution 12 गंटे में 12 lectures में cover कराया था CRPC भी लगबग 12 गंटे में होगा आज हमारा CRPC का 6th lecture है और यह सारी classes पूरा JLO का course हमारा जो है free है JLO को खत्म कराने की 30 September date रखी गई थी लेकिन JLO की date postpone हो गई है तो हम 15 October तक JLO की classes को continue करेंगे यहाँ पर मैं law के 3 पेपर आपको free of cost करा रहा हूँ पहला सम्विधान वाला पेपर मैंने 12 गंटे में cover करा दिया है आप उसको जाकर study IQ judiciary के YouTube channel पर जाएगा वहाँ पर playlist के column में आपको free classes मिलेंगी और यह JLO की free classes की playlist है उसमें आप जाकर देख सकते हो छटवा lecture CRPC का है इसके बाद CPC limitation दूसरा paper होगा फिर हम evidence तीसरा paper करके अपने JLO की इन classes पर food बिराम लगाएंगे और मेरा इसमें कोई भी fees नहीं है और study IQ आपसे कोई भी इसका पैसा charge नहीं करता है इसके बाद में आपको बस एक ही गुर्दक्षना देनी है और कल है teacher's day के आप message जतने भी लोग इसमें rank को secure करेंगे या junior legal officer राजस्थान में बनेंगे वो मेरा study IQ पर मैं अगर आपका prelims होता है मतलब first exam clear होता है तो उन सारे बच्चों के लिए mock interviews भी free of cost जो है हम लोग conduct कराने वाले हैं और इसके बाद में आपको अगर आप बस इतना कर दीजेगा और इतनी महरवानी रखेगा कि select होने के बाद एक बार मुझे inform जरूर करना मेरे telegram group पर और अगर rank one आप मैंसे कोई ला पाया तो वो मेरे लिए सबसे बड़ी achievement होगी और यही मेरी गुर्दक्षना होगी सारा course फ्री है और सारी classes फ्री है ठीक और एक important बात कल से अगर CRPC के बेर एक्ट के through पढ़ना है याद रखना इस बात को सारे लोगों से मैं request कर रहा हूँ और बहुत ही अच्छी तरीके से बता रहा हूँ कल से अगर आप CRPC को पूरी तरीके से complete करना चाते हैं JLO के perspective से ठीक मैं त सारे बच्चों के question आ रहे थे bare act के respect में कि sir आप एक बार bare act की classes लेकर reading करा दीजे तो कल से आपकी 5 बज़े से CRPC की class शुरू हो रही है कितने बज़े से 5 बज़े से CRPC की class शुरू हो रही है जिसमें हम लोग क्या करने वाले है CRPC को bare act to bare act करने वाले हैं किसके perspective से JLO के perspective से औ और ये classes आपको 5 से 6 कराई जाएंगी जहां पर पूरा CRPC आपको ठीक हमारी डंद प्रक्रिया सहता पूरी आपको cover कराई जाएगी bare act के सेक्षन सहत बाकी सारे concept के साथ और आपके जो है किसके साथ आपके important case law और maximum के साथ जो JLO में आपको बहुत ज़्यादा helpful रहने वाले ह यहां पर यह समझे कि उसके बाद 6-7 वाली class सवा साथ यह साड़े साथ वाली class जो हम daily basis पर करते हैं इसमें मैं MCQ करा रहा हूं यह class 6-7 वाली शिर्मी मैम के द्वारा ली जाएगी जहां पर वो CRPC आपके लिए कल से start करेंगी और मैं जो है यहां पर आपको CRPC के सारे question अग class सकें इसी वज़े से मैडम ने आपके लिए CRPC का पूरा compilation start कर दिया है और कल से इसकी classes आपको 5 वज़े से देखने को मिलेंगी जैसे ही 5 वज़े वाली class शुरू होगी मैं आपको मेरे telegram group पर information दे दूँगा और अगर आप श्रिमी मैं की CRPC की JLO की class देखना चाते हैं तो श्रिमी श्रिवास्तव के नाम से उनका telegram group है जहां पर आप directly जाकर उनको join कर सकते हैं और उनके class के notification आपको 5 वज़े वाली class के CRPC के notification उसके बाद वो जो है आपको CPC पढ़ाने वाली है जितने subject JLO में आते हैं उन सब को bare act to cover कराया जाएगा और मैं आपको question form में सारी चीज़े cover करा दूँगा और इसके अलावा JLO से law के paper में कुछ नहीं आने वाला English Hindi के paper में आपको त्यारी खुल से करनी होगी ठीक तो जल्दी से question का जवाब दो बेटा बहुत सारे question में बना कर लाया था क्योंकि 160 थक बहुत सार questions को क्या करना है आपको इन सारे questions को मेरे साथ continue करना है इस question का जवाब दीजिए फिर हम आगे continue करेंगे कल लेकिन क्योंकि यहाँ पर कल नहीं होगी सर जी क्या नहीं होगी कल कमलेश जी क्या नहीं होगा कल चलिए आईए whether investigation based upon 2IFIR relating to the same incident is permissible or not सबसे ज़्यादा maximum answer देखने को मिला है option number C और option number C ही जो है इसका बिलकुल सही answer है yes even in the same investigation agency ऐसा किया जा सकता है CRPC के according option number C जो है इसका बिलकुल सही जवाब है ठीक moving ahead next question पर चलते है अब इसका एक justification पढ़ लीजिए this means that the fact and the circumstances giving raises to the two FIR must be different on the same or the offense committed in the two must be different or the person accused of committing offense is different only than the second FIR is permissible clear option C जो है इसका बिलकुल सही जवाब है आगे आईए any person aggrieved by the refusal on the part of officer in charge of police station to record the information in cognizable offense may under section 154 clause 3 of CRPC send the information in writing or by the post to the first class magistrate session judge superintendent of police या फिर high court संगे अपराद में police station के प्रवारी अधिकारी की ओर से सूचना दर्ज करने से इनकार करने की विवस्तित कोई भी दंड प्रक्रिया सहेंता 154 के तहत लिखित रूप में और डाक द्वारा सूचना भेजा भेजी जा सकती है प्रतम स्रेडी मेजिस्टेट को B सस्त्र नियाले को C पुलिस अधिरिक्षक को D उच्चे नियाले को ठीक यहाँ पर देखो 154 क्लोज 3 के अंदर साफ बताया गया है कि अगर आपका officer in charge of police station in charge of police station आपके cognizable cases की मतलब संगी अपराद की जो है FIR को लेने से मना कर देता है तब आप क्या करेंगे आप written information writing में या फिर post के थ्रू superintendent of police को approach कर सकते हैं और police अधिरिक्षक को क्या कर सकते हैं पुलिस अधिरिक्षक को ये बात बता सकते हैं कि आपकी FIR संगी अपराद में नहीं ली जा रही है clear तो option C is the correct answer of this question moving ahead next question first information report under section 154 CRPC is related to बहुती easy question है CRPC का 154 कि सूचना के बारे में संबंदित है गैर संगी अपराद केबल संगी अपराद संग्रे और गैर संग्रे दोनों उपरुक्त मैंसे कोई नहीं बताओ फटाफट जल्दी जल्दी अब rapid fire round है जल्दी से time नहीं है मुझे question कराने है concept जतना भी था मैं आपको समझा चुका हूँ clear तो यहां पर जो हमारा option B सही है क्योंकि 144 बात करता है किसके बारे में संग्रे अपराद के बारे में और 155 बात करता है किसके non-cognizable offenses के बारे में clear 155 में ये बात हमको बताई गई है moving ahead next question पर आते हैं next question है हमारा first information report may be lost by bay of telephone also it was laid down in the following cases प्रात्मिक सूचना की report telephone के माध्यम से दर्ज कराई जा सकती है यह निमले खितमे से किस मामले में निर्धार जित किया गया था option A टिपेंद सिंग वर्सेज स्टेट साका राओ वर्सेज स्टेट दामोदरदास वर्से राजस्थान सुनील वर्सेज स्टेट ठीक फर्स्ट इन्फोर्मेशन रिपोर्ट एफ आई यार को हम कैसे करा सकते हैं टेलीफोनिक मैसेजस के थ्रू या फिर टेलीफोनिक करवर्सेजन के थ्रू करा सकते हैं यह बात हमसे यहाँ पर पूछी गई है और यह जो है हेल्ड किया गया था किस केस में यह जो है हेल्ड कि एक पुलिस ओफिसर के पास अधिकार नहीं है कि वो जो है क्या कर सके एक पुलिस अधिकारी को मजिस्टेट के आदेश के बिना और वारंट के बिना किसी भी व्यक्ति को गिरफतार करने की सकती नहीं है option A who obstruct a police officer in the execution of his duty option B who is suspected of committing a non-cognizable offense option C who is suspected of being a deserter from the armed forces option D who is being concerned in any cognizable offense clear जल्दी से बताओ किस केस में police officer without the permission of magistrate किसी भी व्यक्ति को arrest नहीं कर सकता है clear बताएं या टिपेंदर वाला question तो हो गया न यह इसका जो सही answer है who is suspected of committing of non-cognizable cases इसमें जो है judicial magistrate की permission के बिना ठीक अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो समझेना कि जो हमारा non-cognizable offenses होंगे non-cognizable offenses मतलब जहां पर गैर संगी अपराद की बात हो रही है ऐसे अपरादों में police officer को permission नहीं होती है कि वो जो है directly जाकर किसी भी investigation को start कर सके या फिर किसी भी व्यक्ति को arrest कर सके लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी cognizable offense संगे अपराद की तो ऐसे सारे लोगों को पूरी क्या है पूरी तरीके से power है जहां पर police officer cognizable offense संगे अपराद की कर रहा है संगे अपराद की जो है पूरी तरीके से case की investigation कर रहा है तो किसी भी व्यक्ति को arrest कर सकता है 145 में without the power investigation start की जाती है without the permission of magistrate और arrest भी कहा सकता है 155 में दोनों ही लेने की जरूवत है और ये investigation की permission और या फिर arrest की permission किस से ली जाती है ये question exam के लिए important है ये ली जाती है हमारे जो भी judicial magistrate होंगे जिनके जो competent होंगे उस case को try करने के लिए उसमें उस magistrate के दौरा non-cognizable cases में क्या किया जाएगा गैर संगे अपराद में magistrate की permission ली जाएगी प्लस दूसरी सबसे important बाद के उस magistrate की permission लेने के बाद में ही जो है किसी भी व्यक्ति की गिरफतारी की जा सकती है तो option B है इसका बिलकुल सही जवाब moving ahead next question in cognizable cases the police has authority संगे मामले में पुलिस को अधिकार है to arrest without warrant to investigate the offense without the permission of the magistrate अभी मैंने बताया है simple ता जवाल है संगे मामले में पुलिस को बिना warrant के arrest करने का अधिकार होता है magistrate की बिना अनुवती के investigation करने का अधिकार होता है तो इसका जो सही answer हो जाएगा वो है option number C is the correct answer of this question आज हम CRPC के lecture number 8 पर हैं और lecture number 8 में discussion करने वाले हैं FIR के आगे के sections को कल हमने जो है 154, 155, 156 से related जितने भी questions बनते हैं वो सारे discuss किये थे और आज हम अपने CRPC के lecture number 8 में जो है इसके आगे के sections को discuss करने वाले हैं total जो है आज हमें 176 तक complete करना है इतने सारे questions आज हमारे पास हैं करने के लिए हमारा जो section number 210 तक का है इसमें सबसे जादा important question बनते हैं और इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि 225 से लेकर 260 तक हमको जो है क्या trials देखने को मिलते हैं वहां से prelims के इतने सारे questions हमारे नहीं बन question है और 310 तक 310 नहीं 323 या 24 तक बहुत ही जादा important area है तो वहां तक के question हमको करने होते हैं ठीक और उसके बाद में last वाले part के जो हमारा बाकी बचा हुआ पार्ट है उसको भी करेंगे तो at least आपको जो है इस बार देखने को मिलेगा कि अभी मैं आपकी 6-7 class और CRPC की लेने बाला हूँ और उसके बाद मैं आजो है आपका क्या आपका civil procedure code 1908 जो है start करूँगा जिससे कि आपका JLO का जो second paper है वो पूरी तरीके से complete हो जाएगा clear चलो ठीक है अब हम शुरू करते हैं आज के session को which one of the which of the following statement is correct in relation to the power of magistrate under section 156 clause 3 दारा 156 के तायत magistrate की सकती के सम्मद में निमलिखित में से कौन सा कथन सही है option A He may direct the center bureau of investigation CBI to conduct the investigation into any offense option B He may direct the officer in charge of police station to conduct the investigation into any offense without recording any reasons of doing so Option C He may direct the officer in charge of police station to conduct an investigation into any offense only after recording a reason for doing so Option D He may give a notice to the accused and provide him opportunity for hearing ठीक तो यहां पर क्या कहे रहा है magistrate के पास 156 में जो है क्या आदेस देने का अधिकार होता है यह चीज आप से पूछी जा रही है कल मैंने आपको 155 और 156 तक जितने भी important provision थे वो समझाए थे तो एक बार मुझे फटा-फट से यह बताओ कि कल की class आपको समझ में आई थी जो मैंने FIR के इतने सारे concept आपको समझाए थे वो आए थे समझ में या नहीं आए थे अगर जिल लोगोंने कल की class नहीं देखी होगी उनको जो है आज की class में थोड़ा कम समझ में आएगा तो अगर आज की class पहली बार कर रहे हो तो आपको कल वाली class जा कर देखनी होगी जहां से आपको मैंने fair idea दिया था FIR का clear तो यहां पर very good evening शुरूबी चलिए तो यहां पर इसका जो सही answer है वो है option number C तो C में क्या गयता है कि 156 के according magistrate के पास अधिकार है कि वो जो है order कर सकता है किसको officer in charge of police station को कि वो conduct करेगा किसी भी investigation को और यहां पर जो है उसको investigation करने के reason भी record करने होंगे दूसरी important बात क्या होती है दूसरी important बात जब हम बात करते हैं किसकी 156 clause 3 की तो यह जब use में होता है जब हमारा कोई भी officer in charge of police station क्या करता है officer in charge of police station जो है directly FIR को नहीं लेता उस समय parties 190 clause 1 के according A, B, C, C, B, I के concept को follow करके judicial magistrate साब के सामने अपनी दरख्वास्त देते हैं उस time पर जो है judicial magistrate के पास power है कि उसको लगता है कि हाँ इन व्यक्ति का F.I.R नहीं ली गई है यह गलत है उस time पर 156 का क्या 153 का आदेश जो है दिया जा सकता है magistrate के दौरा और police officer को उस case में investigation करनी होती है ठीक तो option B जो है क्या है इसका बिलकुल सही जबाब है clear चलिए to a non-cognizable offense can be granted by किसी गैर संगे अपरात की जाज की अनुमती निम लिखे द्वारा दी जा सकती है option A magistrate in any part of the India option B magistrate in any part of the state option C magistrate having jurisdiction to try the case option D session judge भारत के किसी भी हिस्से के magistrate के द्वारा राज में किसी भी स्टेट के मजिस्टेट के द्वारा मजिस्टेट के द्वारा मजिस्ट सस्त नियाले द्वारा मतलब सैसंस कोट के द्वारा क्या कह रहा है non-cognizable cases में non-cognizable offenses में किस समय जो है non-cognizable offenses में हमारे असंगे अपराद में कब judicial magistrate जो है order कर सकता है कि वो उसकी investigation पुलिस के द्वारा होनी चाहिए सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि जो हमारे non- cognizable cases होते हैं इनकी F.I.R. जो है 155 के according लिखी जाती है जहांपर police officer को investigation को start करने से पहले और किसी भी व्यक्ति को arrest करने से पहले magistrate की permission लेनी होगी और वो magistrate कौन होगा वो सारे magistrate जो के judicial magistrate है और जिनके पास उस area का jurisdiction है या फिर उस matter को try करने के लिए या फिर उसका trial चलाने क लिए पूरी तरीके से competent है उनसे क्या किया जाएगा उनसे जो है permission ली जाएगी तो option number क्या होगा option number C is the correct answer of this question रेनु जी लिख रही है sir आपकी JLO की class बहुत helpful है thank you so much for free classes बिटा बस यह सारी classes free ही रहेंगी और आप इसको कभी भी देख सकते हैं आपको law के तीनो पेपर पहला constitution of India JLO के perspective से हम cover कर चुके हैं अब हम अपने second paper हैं जहाँपन हम CRPC को complete कर रहे हैं 8th lecture आज है इसके बाद आपके 8th lecture इसके और बचे हैं उसके बाद मैं आपको CPC कराऊगा और फिर उसके बाद हम जो है Indian Evidence Act को करने वाले हैं और Indian Evidence Act को जब हम complete कर लेंगे उसके बाद आपक 14th October तक आपको पूरा JLO का ये free course मेरे द्वारा जो चलाया जा रहा है इसमें आपकी complete preparation हो जाएगी आपको बस इतना कारे करना है कि जो आपका Hindi और English वाला fourth paper है कौन सा English और Hindi वाला जो fourth paper है उसको आपको क्या करना होगा उसको आपको पूरी तरीके से जो है अपने आप से solve क करना होगा clear हुई इतनी बत ठीक तो यहाँ पर जो है क्या आपको बस एक ही paper की तियारी करनी है बाकी तीन paper चाहें वो first हो चाहें वो second हो चाहें वो आपका third paper हो इन तीनों paper की जिम्मेदारी मेरी है जो आपको सारी classes करा हूँगा ठीक तो यहाँ पर tension लेने वाली कोई बात नहीं है अब फटाफट से आते हैं non-cognizable offenses में अगर असंगे अपराज में judicial magistrate के permission के बिना ना तो investigation हो सकता है ना किसी व्यक्ति को arrest किया जा सकता है तो इस case में वो सारे magistrate जिनके पास उस case को try करने का jurisdiction है competent है उस case को सुनने के लिए उनकी permission लेकर जो है police जो उसकी investigation start कर सकती ह और किसी भी magistrate को arrest भी कर सकती है moving ahead आगे चलते हैं next question पर in non-cognizable cases the investigation start ठीक क्या कह रहा है गैर संगे मामली में जास शुरू हो जाती है इसका सही आंसर सारे लोग करेंगे एक भी बच्चे का गलत आंसर नहीं आना चाहिए अभी मैंने ये सारा concept आपका clear किया है बताए non-cognizable cases में after obtaining the order of concern magistrate, concern magistrate से संबंदित magistrate से आदेश प्राप्त करने के बाद में ही जो है क्या होगा वो investigation police officer start कर पाएंगे तो option B जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है moving ahead आगे चलते है next question पर a magistrate has power to direct the police to investigate into an offense under 151, 152, 153 all of the above एक magistrate के पास पुलिस को किसी भी अपरात की जाज करने का निर्देश देने की शक्ती है 151 में, 152 में, 153 में या फिर जो है सभी B answer कैसे हो जाएगा कमलेश जी सिनेहा भी B बता रही है 156, 2 में magistrate के पास पावर होती है कि वो police officer को जो है क्या कर सकता है investigation करने की जो है order दे सकता है A होगा लीला सरन बता रहे है A, ऐसा कैसे भाई 151 में बात बताई गई है कल भी इतनी बार बताया है और आज भी इतनी बार बताने के बाद आप जो है इसको गल्ती कर रहे है अब निश्दी बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद और देखिए यहां पर आपको देखने को मिलता है 153 और 153 कव जो है हमारा force में आता है इस चीज को भी आपको समझ लीजे 153 का रोल कव आता है ये चीज आपको पता है इतनी बात किलियर है कि कब magistrate 156 क्लॉस 3 का आदेश देगा और उसके बाद जो हमारा officer in charge of police station है उसको उस case की investigation करनी होती है पता है इतनी बात कौन से scenario में judicial magistrate जो है permission देते हैं बताईए चल दी से इतनी बात पता है इसको explain करने की जरुवत है वैसे मैं इसको explain कर चुका हूँ इस concept को मैं explain कर चुका हूँ explain करने की requirement तो नहीं है चले आगे आगे चले बताईए फटा फट चालो पता है ना सबको याद हो गया होगा अब तो याद हो गया होगा अब तो सभी को वेरी गुट हर्ष जैसवाल बहुत अच्छे बिलकुल सही अंसर explain प्लीज ओके देखो लास्ट टाइम समझा रहा हूँ 156 का रोल स्टार्ट कर बोता है ठीक है तो याद याद हो गया है सर याद हो गया है ठीक है तो फिर समझाने की requirement नहीं है जब सब बच्चों को याद दिये तो जरूरत नहीं है चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बहुत अच्छे बहुत अच्छे बैतरीन इस वार J-L-O मैं rank 1 से rank 20 तक कहां से देखनी रहा होगा आप लोगों को मैंने लिखा है कुछ J-L-O के rank 1 से rank 20 तक आप मैं से जितने भी students अगर लेकर आएंगे उनको आज हमारा teachers दे है उनकी तरफ से मेरा ये जो है क्या होगी teachers दे पर सबसे बड़ा gift होगा ये free classes है इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इसमें नहीं पढ़ाया जारा best content मैं आपको दे रहा हूं और इस best content के भरोसे आपको paper दे कराना है थोड़ी सी आपकी sufficient और मेहनत की जरूत है उस field पर भी study IQ judiciary के लोग आपके लिए काम कर रहे हैं JLO की इस free series में आप सब लोगों को मैं questions base पर हर subject त्यार करा रहा हूं लेकिन हमें ऐसा feel होता है कि आपको एक बार bare act की reading भी कर लेनी चाहिए जिससे कि आप JLO बन नहीं पाएं JLO में top कर सकें इसी लिए study IQ judiciary की तरफ से श्रिमी में के द्वारा daily basis पर आपकी क्या हो रही है आपकी जो है कल 5 वजे से लेकर 6 वजे तक एक CRPC की class start हो रही है ठीक मैं यहाँ पर question करा रहा हूं मेडम वहाँ पर आपके लिए क्या लेकर आने वाली है सारी के सारी JLO के subjects की series लाने वाली है आज मेंने IPC खतम किया है ल लेकिन कल से आपको उनकी class में जुड़ना है और करना क्या है starting से bare act basis पर जो जो question आपके prelims perspective से मतलब MCQ based question बनते हैं और कौन कौन से section important है किसका interpretation कैसे किया जाता है और कहां कहां से question आएगा तो यह सारी चीजे श्रिमी में आपको bare act के point of view से कल से start करने वाली है तो उस class में भी आप लोगों को क्या करना है आप लोगों को वहाँ पर जुड़ना है course continue करेंगे या बीच में छोड़ देंगे अर्पित जी दूसरे institute की तरह नहीं है हम लोग अगर मैंने आपसे द्रण संकल्प लिया है और आप लोग daily class करने आ रहे हो तो JLO का जब तक paper नहीं हो जाता मैं JLO से related content आपको देता रहूँगा 15 October तक मैं आपको MCQ based सारी चीजे कराऊँगा और 15 October तक ही शिर्मी में हम आपके JLO के सारे subject को bare act point से cover करने वाली हैं आप दोनों ही तरीके से ready हो जाएंगे कि आपने bare act भी पढ़ लिया एक mental satisfaction होता है और उसके बाद आपने मेरे साथ MCQs भी कर लिये तो दोनों ही तरीके से आप bell prepared हो कर जाएंगे और हम 15 October तक ये कराएंगे उसके बाद अगर कुछ important चीजे आपकी रह रही होंगी तो उनको भी मैं cover करा दूँगा clear यहाँ पर 156 clause 3 इसका जो है क्या है बिल्कुल सही जवाब है ठीक तो कल से क्या होने वाला है second year का student हूँ तो क्या ये helpful है बिटा अगर आप judicial services APO या फिर किसी भी जो है law से related law से related क्या law से related content की त्यारी कर रहे हैं और law pass करने के बाद किसी भी सरकारी नौकरी को चाते हैं तो ये question आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful है और अगर वकालाज भी करने जाओगे यार तो CRPC, CPC, Evidence, AIPC, Constitution के तो ये सारी चीज़ें आपको detailed में पता होनी चाहिए बिल्कुल हर्स जैसवाल जी आपने सही का study IQ means brand गौरफ सर काफी hard working है उनी से motivation ले लेकर हम लोग भी hard work कर रहे हैं और वो हमारे mentor हैं और उनकी guidance में हम सारे लोग जो है इसको prepare कर रहे हैं और आपके लिए study IQ judiciary results ला कर दे रहा है और आप लोग study IQ के सारी चीज़े कर रहे हैं और ये free classes जो है सर का ही idea है कि JLO वाले बच्चों को free content दिया जाए क्योंकि काफी बच्चों ने गौरफ सर को approach किया इस respect में और इसी वज़े से मैंने आपके लिए JLO की ये free series रखी है और ऐसे ही best teacher के guidance में study IQ काम करता है उनके hard work की वज़े से ही हम तक पहुंचे हैं और उनी की सारी चीज़ों की वज़े से हम आगे continue कर रहे हैं इसी basis पर जो है आपके लिए कल से JLO की classes भी start हो रही है जो कि bear act oriented होंगी और CRPC शर्मी में 5 बज़े से आपका 6 बज़े तक लेगी और उसके बाद 6 से 7 में जो है आपको MCQ basis पर ऐसे ही सारा schedule च जैसे आपको bear act करा के सारी classes को complete करा देना है आपका काम इतना होना चाहिए कि इस teachers day special में बस एक काम करना है कि हमको top 20 में हमारी इस series से कम से कम 10 students चाहिए अगर आप इतना कर सकते हैं तो ये बहुत बड़ा achievement होगा मेरे लिए आपके लिए आपके मावाब के लिए और दूसर करेंगे ठीक तो ये पूरी तरीके से free रहेगा ना study IQ इसका कोई पैसा लेता है और ना ही हम लोग को study IQ के इस platform पे JLO का course पूरी तरीके से free है ठीक moving ahead next question पर आजाईए चलो next question पर आते हैं next question है on receipt of first information report of commission of an offense the officer in charge of police station will send the copy to the concern magistrate under which provision एक व्यक्ति जिसे CRPC की धारा एक क्यानवय के तहत केवल एक दस्तावेज चीज प्रस्तुत करने का that is the मतलब this is not a correct हिंदी वाले प्लीज इस question को नहीं करेंगे हिंदी वाले इंग्लिश वाले सिर्फ पढ़िए on the receipt of first information report of the commission of an offense the officer in charge of police station will send the copy of concern magistrate under which provision section 154, 156, 159, 157 अब यहां पर हिंदी वालों को समझा देता हूं ठीक यह जो है typical error हो गया है इस वाज़े से translate नहीं हुगा question देखो यहां पर कह रहा है कि judicial magistrate को police officer जो है एक report submit करता है वो किस section के report की occurrence report मतलब section 157 of CRPC ठीक तो यहां पर क्या गया रहा है officer in charge की यह duty है कि कोई भी अगर crime हुआ है और किसी भी first information को उसके पास लाया गया है FIR को उसके पास लाया गया है तो वो जो है क्या करेगा fourth with उस copy को nearest magistrate के या फिर जिस भी magistrate का jurisdiction है उसके पास भेजेगा ठीक तो इस सार process को हम occurrence report बोलते हैं और इस occurrence report के according हमें देखने को मिलता है कि occurrence report का जो concept है वो 157 में हमको provide किया गया है clear चलिए एक बार 157 को read करते हैं और occurrence report के इस पूरे जो है procedure को समझ लेते हैं as per section 157 CRPC provides that the cognizable cases it is duty of the officer in charge of police station to send a report to the magistrate having the jurisdiction and then proceed to the investigation this report is known as occurrence report अब देखो यहाँ पर इसको मैं आपको समझाता हूँ यह report हमारे ऐसे क्यों भेजी जाती है जैसे ही FIR होगी ठीक यहाँ पर समझने की कोशिस कीजिएगा कि occurrence report को बनाने का और magistrate के पास भेजने का क्या मूल सिद्दान्त है FIR होई FIR होने के बाद और पहले तो informant आय जो है उन्होंने FIR को register कराया जैसे ही FIR को register कराया गया तो FIR register होने के बाद में जो हमारा officer in charge of police station होगा ठीक officer in charge होगा उसकी यह duty है कि वो क्या करने वाला है वो पूरी तरीके से जैसे ही FIR होगी उस पूरी उसकी एक copy copy जो है किसको जो भी जिस magistrate के पास उस FIR को क्या करने का उस FIR को treat करने का उस case को जो है करने का trial चलाने का अधिकार है उसके पास भीजा जाएगा ऐसा क्यों किया गया है ऐसा इसलिए किया गया है कि जो informant ने information दी है ठीक वो first FIR report में लिखी गई है और अगर investigation शुरू की जाती पर पुलिस क्या पुलिस उसमें कोई भी changes नहीं ला सके इसी बज़े से पहले ये copy जो है कहां पर भेजी जाएगी judicial magistrate के पास भेजी जाएगी जो competent magistrate होंगे और उसके बाद पुलिस जो है क्या करेगी इसके बाद में पुलिस जो है अपना investigation start कर देगी जिस पर पुलिस के पास क्या रहेगा पुलिस के पास ये जो है pressure रहेगा कि informant ने जो original information FIR में बताई थी वो तो magistrate साब के पास है और जब magistrate साहाब के पास जो investigation की report जाएगी जो contradictory होगी तो वहाँ पर जो है क्या investigation की report जो submit की जाती है final report जिसको बोलते है पुलिस report जिसको बोलते है तो उस report पर अगर ये जो FIR की information है उस पर कुछ contradiction होता है तो वहाँ पर जबाब देई किसकी होती है पुलिस officers की होती है और जसाब खुद ये पूछ लेते हैं कि पहले information में ये आया था और उस information को इधर उधर नहीं किया जा सके इसी बज़े से जो है क्या किया जाता है इसी बज़े से हम जो है 157 के rights को use करते हैं और information आने के बाद cognizable cases में उसकी एक copy जैसे ही F.I.R. register होगी magistrates आपको भीज़ दी जाएगी यही 157 का क्या है 157 CRPC का मूल सिधान्त है और option D is the correct answer of this question moving ahead next question पर आते हैं the investigating police officer in case has power to require attendance of any person acquainted with the fact and circumstances of the cases किसी मामले में जाच करने वाले police अधिकारी के पास मामले के तथ्यों और परिस्तितियों से परचित व्यक्त की उपस्तिती की आवस्तिता करने की सकती है CRPC 158 के अंदर section 159 CRPC 160 CRPC 161 CRPC के अंदर ठीक तो यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है यहाँ पर आपसे पूछा जा रह किसी भी इंसान को क्या कर सकता है किसी भी इंसान को जो suspected person है या फिर जिसको कोई भी information मिल सकती है तो उसको जो है summons करके अपने पास बुला सकता है और उन सारी चीजों को collect कर सकता है यह कौन से section में हमको बताया गया है ठीक 158, 159, 160 या फिर 161 बहुत ही important most important question है कि section में हमारे officer in charge of police station या investigation officer को अधिकार है कि वो जो है किसी भी व्यक्ति को जिसके पास किसी भी fact and circumstances जो के case से related है उसकी जानकारी है उसको वो बुला सकता है occurrence report और police report में क्या difference है दोखो police report और occurrence report में difference समझा दूँ आपको तो आप इस तरीके से समझो यह diagram पर हम चल रहे थे और इसी diagram पर मैं आपको समझा देता हूं फिर हम जो है next question पर चलते हैं बहुत अच्छा question पूछा है जिस भी बच्चे ने question पूछा ठीक यह question है sir सनेहा नेहा जी का यह question है बेटा बेरी गुड़ अब यहाँ पर समझेगा कि occurrence report 157 और 173 में major difference क्या है means के perspective से बहुत important है और means में यह question कई बार पूछा जा चुका है लेकिन आपका JLO में means नहीं होगा लेकिन concept समझ लो अगर यह बात उठी गई है तो देखो FIR हुई हमारी यहाँ पर clear FIR informant के साथ crime commit हुआ और informant आया भाईया पुलिस station में और informant ने कहा कि मेरे साथ साथ यह crime हुआ है उसके बाद police officer को पता लगा कि यह जो है क्या है police officer को पता लगता है यहाँ पर कि यहाँ पर जो है क्या इसके साथ cognizable offense हुआ है मतलब संग यह अपराद हुआ है उसके basis पर उसने और ने क्या किया 154 का जो register है FIR की diary जो state government ने prescribe की है उसके according FIR लिखी अगर वो बोल के बता रहा है तो जो है क्या उसको जो भी हमारा investment मतलब जो officer authorized है FIR लिखने के लिए उसको बताया गया उसने जो है उसको पूरे FIR में लिख दिया F FIR register में वो FIR लिख दी गई और उसके बाद क्या हुआ उसके बाद जो भी informant है उसके signature उसको जो है पहले इस FIR को read करके सुनाया जाता है कि आपने यह information police को दी है क्या आपकी यह information बिल्कुल सही है और आप इस पर जो है हमने इसको writing में produce कर दिया है reduce कर दिया है अब आप इ जैसे ही यह FIR register में दर्ज होगी तो इसमें कोई भी investigation के बाद फिर बदल नहीं की जा सके इसी वजह से investigation start होने से पहले समझिएगा क्या कहना चारा हूँ investigation start होने से पहले police officer क्या करेगा एक copy जो है किसको देदेगा judicial magistrate को देदेगा जो उस case को try करने के लिए competent है क्योंकि उस इसका trial जो है investigation के बाद कहां आकर सुरू होगा उसका trial उसी magistrate के सामने सुरू होगा तो जो original FIR है उसकी first information जो है क्या judicial magistrate के सामने एक copy मौझूद रहेगी ठीक और copy मौझूद रहने के बाद जैसे ही यह copy magistrate साब के सामने पहुची उसके बाद police को अधिकार होता है कि वो हमारी अभी तक investigation start नहीं हुई है ठीक तो यह जो कौन सा step है यह हमारा before investigation का step है और जो FIR की copy वहां पर भेजी जा रही है उसको हम occurrence report बोलते हैं जो 157 में बताये गया है final report और जो police report submit की जाएगी 173 के तहल वो कब की जाएगी जब police officer यहां से investigation शुरू कर चुके हैं देखिए ध्यान से समझेगा इस चीज़ को यहां से police officer क्या कर चुके हैं अपनी investigation को start कर चुके हैं और investigation को start करने के बाद यहां पर उन्होंने final report को submit किया है या फिर police report को submit किया है as per section 173 of CRPC ठीक तो यह जो report हुई वो कब हुई यह जो है before investigation हुई और final report जो findings पाई गई कि जैसे जैसे accused person ने बताया था या जैसे जैसे investigation police ने की थी तो यहां पर यह क्या हुआ यहां पर पूरी तरीके से यह जो है after किसके after FIR के बाद यह चीज़ है जो है after final investigation के बाद यह चीज़ है judicial magistrate के पास पहुँचेंगी और उसके बाद judicial magistrate क्या करेंगे यहां से अपना judicial mind को apply करेंगे कि क्या investigation सई की गई है या नहीं और अगर उनको ऐसा लगता है कि investigation सई की गई है तो उसके बाद वो जो judicial mind को apply करने के बाद में charge framing करते हैं issues बनाते हैं जिस पर party का trial चलना होता है उस period को हम inquiry बोलते हैं और जैसे ही charge framing start हो जाती है charge बना दिये जाते हैं magistrate के द्वारा उसके बाद जो है trial का process माना जाता है तो यह दोनों ही concept बहुत ही interesting और important है एक जो है क्या है before investigation है और एक जो है after investigation है अब clear हुआ होगा 157 और 173 का difference I hope clear हो गया जल्दी से बताईए clear हुआ या नहीं जल्दी से हा ना का जवाब लिखा करो यार बहुत सारे question होते हैं फिर रह जाते है question कराने के लिए clear अब तो नहीं भूलोगे अगर कोई यह पूछे कि 157 173 में क्या difference है और occurrence report और final report या police report में क्या difference है तो यही बात जो मैंने बताई है बता देना और जिस इंसान को अगर सही answer कर पाओ उसको ये भी बताना कि अपूर सर ने ये concept समझाया था clear चलो आगे चलते है next question पर next question तो option C जो है इससे बिलकुल सही जवाब है moving ahead next question पर आईए ये तो साइद पीछे जा रहा है एक second ये हो गया आपका ठीक है अब आओ इस question पर थे हम लोग के the investigating police officer in case has power to require attendance of a person acquainted with the fact and circumstances of the cases section 158 159 160 or 161 जल्दी से बताओ इसका क्या सही answer होना चाहिए जो भी व्यक्ति जो है क्या fact और circumstances पता है किसी भी case के उसको क्या किया जा सकता है उसको बुलाया जा सकता है police officer के द्वारा ये बात कहां लिखी हुई है ये बात लिखी हुई है हमारे section 160 में और 160 जो है धारा हमारे police officer को क्या करती है जो भी investigation officer I.O. होगा उसको या अधिकार देगा कि वो चाहे तो किसी भी व्यक्ति को बुला सके तो C is the correct answer of this question let's read section 160 according to section 160 of CRPC police officer conducting an investigation ठीक तो word कौन सा इस्तमाल हुआ है वो police officer जो की investigation को conduct कर रहे है under the chapter 12 of CRPC इसका मतलब ये क्या हो गए investigation officer हो गए as per chapter number 12 of CRPC may demand any person within the boundary of his own police station and adjacent police station who in his judgment appearance to the family or with the fact and circumstances of the cases before appear ठीक तो अगर ऐसी situation है कि investigation चल रहा है और investigation के दौरान अर्पित कुल स्रेस्ट अलीगड़ वाले हैं हमारे अपूर सर अलीगड़ से हूं बैसे कली अलीगड़ मुसलिम यूनिवस्टी से मैंने अपना B.A.L.L.V को पास किया है तो मतलब जहां से पास होता है तो वो जन बूमी होती है एक तरीके से अपने law career की starting मैंने वहीं से क तो बस वहीं से start journey शुरू होती है अर्पित को शायद पता है कि मैंने अलीगड़ से graduation कर रखा है अपना B.A.L.L.V का course कर रखा है ठीक तो यहां पर आपको 160 में क्या समझाये गया 160 में ये चीज़ बताई गई है कि अगर किसी भी police officer जो कि investigation officer है उसको पता है तो वो सारी ची next question पर आईए which section of CRPC it provides that the male below the 15 year of age cannot be called at the police station CRPC की किस धारा के तहत ये प्रावधान किया गया है कि 15 वर्ष से कम उम्र के लड़कों को police station में नहीं बुलाया जाएगा मतलब लड़के क्या लड़के लड़किया दोनों 15 से कम उम्र के जोतने भी child होंगे उनको नहीं बुलाया या फिर जो है क्या या फिर जो हमारे 65 साल से जादा के व्यक्ति होंगे चाहें वो महला हों पुरुस हों उनको police station में कभी investigation के दौरान 160 की power इस्तमाल करने के बाद police officer के दौरा नहीं बिलाया जा सकता ये बात कहां पर लिखी है section 160 clause 1 section 161 clause 2 sub clause b section 160 clause 2 section 165 of CRPC clear बहुत अच्छे सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है बहुत बढ़िया लाली बहुत अच्छे लाली बिल्कुल सही आंसर काफी दिनों बाद मैं लाली को अपनी classes में देखा है यूपी जुडिशरी की student थी जब मैं यूपी के question करा रहा था last year जब यूपी का notification आया था सब ठीक था के ल हमारे 65 साल से ज़्यादा के व्यक्ति हैं तो उनको investigation officer 160 की power को यूज करके summons करके जो है police station में investigation के दौरान बुलाने के लिए compel नहीं कर सकता क्योंकि mindset बच्चों का छोटा होता है और old age persons होते हैं तो उनके पास जाकर कोई भी investigation के दौरान अगर आपको fact and circumstances लगता है कि उनको पता होंगे तो आप उनको किसी भी comfortable place पर बुला लीजिए या फिर उनके घर ही चले जाईए तो ज़्यादा बैटर होगा उन सारी चीजों को जानने के लिए clear तो option A is the correct answer of this question moving ahead next question on the receipt of first information report of commission of an offense the officer in charge of police station will send a copy to a concern magistrate under which provision ठीक ठीक है यह तो शाहिद repeated question है that is occurrence report section 157 of CRPC moving ahead next question the investigation officer in case has power to attend the personal circumstances अंदर दी यार यह दो question repeat हो गया है मतलब दो बार copy हो गया है 160 is the correct answer ठीक है चलो आगे चलते है next question पर इन पर time बरबाद नहीं करना है अब यह वाला question भी वह है अमारे यह back हो रहा है अच्छा repeat नहीं हुए है वह मैं back वाला button दबा रहा हूँ इस वैसे वह back जा रहा है तो मुझे लग रहा है कि वह दुबारा दुबारा आने लगे है ठीक है आप सही चलेगा ठीक हाँ आप सही चलेगा the joint statement of several witness recorded during investigation ठीक जाच के दौरान की गई गवाई का संयुक्त बयान दर्ज किया जाएगा option A will render these persons as incompetent witness option B will render their statement inadmissible option C whether neither render these person as incompetent witness and nor their evidence as inadmissible option C will render these person as incompetent witness as well as their evidence in inadmissible ठीक जाच के दौरान कई गवाई का संयुक्त बयान दर्ज किया गया है option A इन व्यक्तियों के अक्षम गवाई के रूप में प्रस्तुत करेंगे उनके व्यान को अस्विकार के रूप में प्रस्तुत करेंगे ना तो इन व्यक्तियों के असमक्ष गवाई के रूप में प् joint statement दिया जा रहा है किसके द्वारा several witnesses के द्वारा तो उस case में क्या किया जाएगा तो यहां पर हमें देखने को मिलता है option C जो है इसका correct answer होगा will neither render these person as the incompetent witness and nor their evidence as a inadmissibility option number C जो है क्या होगा इसका विल्कुल सही जबाब होगा clear classes कब start होती है classes हमारी जो है तो classes हमारी जो है start होती है छे बज़े से लेकर same ही time है ठीक 6 बज़े से classes start होती है और 6 से 7 साथ 7 साथ तक हम JLO का यह session करते हैं जहां पर हम CRPC के आज 8th class पर है moving ahead is the investigation officer bound to reduce in writing any statement made to him in the course of examination under section 161 of CRPC क्या जाच अदिकारी दंद प्रग्या सहेता के 161 के तहत जाच के दौरान उसे दिये गए किसी भी बयान को लिखित में देने के लिए बद है option A yes, option B no option C only when directed by the court to do so only in cases of cognizable cases अब हम आ गए हैं कहां पर 160 तक हो गया है 161 वाले provision पर आ गए है section 161 is most important बहुत सारे question आपको JLO में देखने को मिलेंगे और एस JLO में आपको direct यहां से as it is question चिपका हुआ मिलने वाला है clear तो यहां पर क्या गया रहा है कि investigation officer bound है जो भी statement दिये जाएंगे उसको 161 के बयान को कभी भी जो है writing में reduce नहीं कराया जा सकता है और नहीं police officer ऐसा करने के लिए बाद होते हैं clear option B जो है क्या होगा option B is the correct answer याद रखना 161 के बयानों को ना तो कभी इस्तमाल किया जाएगा police officer के दौरा writing में reduce करने के लिए और नहीं किसी ने 161 के बयान दिये भी है उस व्यक्ति को उन पर signature करने के लिए बात दिखिया जाएगा क्योंकि ये जो है कभ लिए जाते हैं investigation के दौरान police के दौरा लिए जाते हैं और अगर ऐसी कोई भी situation है जहां पर police officer किसी भी व्यक्ति से कुछ भी लिखवा कर sign करा लेगा तो वो जो है evidence की तरह court में नहीं माना जाता क्योंकि ये presumption लगा कर चलाई जाती है कि अगर सायद हो सकता है कि police ने जो है कोई भी external pressure create किया हो जिसकी वज़े से किसी को ये लिखित statement दिये गए हो clear तो option B is the correct answer ठीक चलिए आगे चलते हैं next question पर the statement under section 161 of criminal procedure code 1973 are recorded by the police during trial before investigation during investigation during inquiry ठीक दंड सहिता प्रिक्रिया 1973 धरा 161 के तहत बयान police द्वारा दर्ज किये जाते हैं परीक्षण के दौरान जाच के दौरान जाच के दौरान या फिर जो है क्या जाच जाच से पहले जाच के दौरान लिये गए हैं तो वो statement किस दौरान लिये जाएंगे तो 161 के जो बयान होते हैं वो लिये जाते हैं जब किसी भी case का police investigation कर रही होती है तब ठीक तो during investigation लिये गए बयान जो है हमारे क्या जाच के दौरान लिये गए बयान सारे के सारे बयान किस में आते हैं 161 में आते हैं यहाँ पर ना तो police officer क्या कर सकते हैं police officer इनको writing में reduce कर सकते हैं और ना ही किसी भी व्यक्ति को compel कर सकते हैं जिसने वो statement दिये हैं जिनके वो उस पर जो है क्या करें signature करें और ना ही यह जो है क्या court में as a evidence जो है माने जाते हैं तो यह तीनों ही question हमारे 161 CRPC से बहुत ज्यादा important है जो आपको various various exams में पूछे जाते हैं clear चलो आगे चलते हैं next question पर in which one of the following cases it was held that that person has right to protect under section 161 clause 2 of CRPC again question the answer of which would have been tendency to a criminal charge निमलिखित मैंसे किस मामले में यह माना गया है कि किसी व्यक्ति को CRPC की धारा 162 के तहत सुरक्षा का अधिकार है उन प्रस्णों के विरुद जिनके उत्तर पर आपरादिक आपरोग की प्रवत्ती होगी ठीक यह जो है तो बताईए इसमें से कौन सा केस सही है बात किसकी हो रही है 161 जो है CRPC के अकॉर्डिंग आपसे यह पूछा जा रहा है बताईए क्या इसका सही आंसर होगा देखिए यह जो केस है यह जो स्टेटमेंट हेल्ड किया गया ओन्रेबल सुप्रीम कोट ऑफ इंडिया के दौरा वो जो है नंदी सब्तपती वर्सिस पीयल दानी का एक लेंडमार्क जज्जमेंट था जिसमें यह चीज हेल्ड की गई नेक्स्ट कोशन विस सेक्षें अप सी आर्पीची प्रोवाइट यह जो किया रहा है कि यहां पर दंड सर्क्रिया की कौन सी धरा यह प्रावधान करती है कि किसी भी व्यक्ति द्वारा पुलिस अध्यकारी को दिया गया कोई भी बयान यद लिखित रूप में दिया जाता है तो उस बयान पर देने वाले व्यक्ति के द्वारा हस्ताक्षर नहीं किया जाना चाहिए अभी बताया मैंने आपको यह स्टेटमेंट क्या कौन सा आंसर है इसका 100 कौन सा है 162 is the correct answer एक बार 162 को read करते है 162 बात करता है statement to the police not to be signed use of the statement in evidence ठीक ऐसे statement जो कि 161 में investigation के दोरान किसी भी इनसान से लिए गए है ठीक तो उनको जो है क्या उनको कभी भी signature नहीं कराया जा सकता और नहीं police officer या फिर investigation officer उस व्यक्ति को signature कराने के लिए bound कर सकता है 161 का जो सबसे important बात है कि उसका explanation और इसकी सारी चीज़ां कहाई में section 162 में बताई गई है ठीक तो पहला clause क्या कह रहा है no statement made by any person to a police officer in the course of investigation under this chapter shall if reduced to writing be signed by a person making it nor shall any such statement or any recorded thereof shall thereof whether in a police diary or otherwise और any part of such statement or record be used for any purpose save as hereafter ठीक तो यहां पर यह सारी चीज़ आपको बताई गई है कि कोई भी statement अगर police officer को दिया गया है तो वो जो है sign नहीं कराया जा सकता और उस statement को कभी भी as a evidence जो है use नहीं किया जाएगा किसमें हमारे CRPC के criminal trial में ठीक तो option number क्या होगा option number first is the correct answer of this question option number B जो है इसका विलकुल जो हमारा previous question था उसका जो है B 162 में ये बात हमको detail में बताई गई है clear moving ahead next question पर आते हैं any statement made by any person to the police officer under section 162 CRPC in the course of investigation क्या कह रहा है कि कोई भी statement जो कि 162 CRPC के दोरान दिये गए है course of investigation के दोरान धारा 162 CRPC के तैत किसी भी व्यक्तिद्वारा police अधिकारी को दिया गया कोई भी बयान जाच के दोरान option A must be signed by a person making it must not be signed by a person making it must be signed by a two witness may be signed by a person making the statement or the witnesses ठीक तो यहां पर क्या गह रहा है 162 के respect में है तो sign नहीं कराए जाएंगे चाहें कोई भी कीमत हो simply हमने ये चीज को पढ confession is recorded by कबूल नामा दर्ज किया जाता है by a judicial magistrate having a jurisdiction only by any judicial magistrate with or without jurisdiction option C by any police officer having power of a magistrate under the law enforce option B by a magistrate empowered by the high court for this purpose ठीक क्या गह रहा है यहां पर confession किसके द्वारा record किये जाएंगे ये question आप से पूछा जा रहा है confession का मतलब एक आदमी confess करता है कि उसने कोई crime किया है या फिर कोई भी जो है victim उसके confession record किये जाते हैं कि किसने उसके द्वारा crime किया है ठीक तो ये confession का सिद्धान्त जब मैं evidence पढ़ाऊंगा वहां पर आपको admissibility और जो है क्या confession की सारी चीज़े detail में बता दूँगा ठीक तो जो सारी चीज़ें हमें जो है किसके द्वारा confession record किये जा सकते हैं क्या police officer के द्वारा record किये जा सकते हैं या फिर हमारे जो judicial magistrate हैं उस area के जिनके पास उस case को try करने का jurisdiction है उसके द्वारा या फिर वो सारे magistrate जो सिर्फ उस या फिर magistrate जिनके पास jurisdiction है या नहीं इससे कोई फरक नहीं पढ़ता या फिर police officer जिसको power दी गई है ऐसा judicial magistrate काम करने की law के situations में तो यहां पर ऐसे सारे magistrate बस judicial magistrate होना चाहिए उसके पास jurisdiction है या फिर जूरिदिक्ष नहीं है इसससे कोई फरक नहीं पढ़ता है तो किसी भी उसके द्वारा confession को record कराया जा सकता है and this power is not goes to the executive magistrate clear तो judicial magistrate हो वही जो है any magistrate कोई साभी magistrate हो वो जो है क्या कर सकता है confession को record करा सकता है moving ahead next question पर आईए who may record any confession or statement made to him in a course of investigation ठीक ये भी आपको पता है judicial magistrate having jurisdiction no executive magistrate any judicial magistrate this is the correct language of the bear act bear act में यही word use किया गया है any judicial magistrate याद रखना अगर executive magistrate आजाए तो नहीं लगाना है ये आजाए jurisdiction वाला तब भी नहीं any senior police officer नहीं ये तीनों ही जो है गलत होंगे बस जो bear act की specific language है 164 की वो क्या बात करती है वो बात करती है कोई भी any judicial magistrate क्या कह रहे है any judicial magistrate is the correct answer of this question clear हुई इतनी बात तो option number क्या है option number d is the correct answer of this question moving ahead next question पर आते हैं section 164 CRPC provides a special procedure for recording of दारा 164 अपरादिक प्रक्रिया सहेंता निम्ल में से recording के लिए एक विशेज प्रक्रिया प्रदान करती है option a confession statement during the course of investigation confession as well as a station during the course of investigation examination of witness ठीक जल्दी से इसका answer दीजिए हाँ यहाँ पर जो जाच को जाच वर्ड की जगा कौन सा वर्ड अवरेशन ठीक क्योंकि देखिए जो हमारी जाच वर्ड है that is the हिंदी वर्ड अगर हम investigation बट जो है किसके सामने यह जो है जुडीसियल मजेस्टेट के सामने होंगे और जो व्यक्ति होगा उससे यह sign कराए जा सकते हैं जिसने confess किया है या statement दिया है चलो class 9 में हम discussion करने वाले हैं हमारे सबसे important section number 163 से लेकर 176 तक आज हम जो है लगबग 176 आज 190 तक complete करेंगे 189 तक के जितने भी question बनते हैं वो सारी चीज़े आज हम discuss करेंगे और आज के बाद से हम start करेंगे अपना जो का हमारा 191 से लेकर कल हम 260 तक सारे court of sessions trial court of warrant trial या फिर summons trial और summary trial को पूरी तरीके से complete कर लेंगे उससे पहले के जितने भी complaint के section है 200 से लेकर 2034 तक वो करना है और उसके बीच में 24 से लेकर 210 तक का सबसे important part है और वो भी हमें कल cover करना है तो आज के session में हमारा start होगा कहां से section 163 से related question हम 170, 189 तक आज detailed discussion करने वाले हैं without wasting the time आज बहुत सारे question करने हैं हमको और आज के session में हम जो है अपना सबसे critical part और सबसे important part CRPC का complete करने वाले हैं जहां पर हम अपना 154 से 176 तक के सारी चीजें detail में discuss करने वाले हैं तो अब हम सुरू करते हैं अपना lecture number 9 और CRPC के इस lecture में हम जो है अपने section 162 तक कल 8th lecture में complete कर चुके हैं और इसी के आगे हम continue करते हैं अब यहां पर एक important बात कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं और जो भी हमने CRPC 1973 की इस marathon class में पढ़ा है वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त करना चाते हैं तो आपको अपूर शर्मा official इस telegram group पर मुझसे connect करना है यहां पर आप मुझसे कोई भी जानकारी ले सकते हैं और CRPC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की है वो सारा content अपूर शर्मा official इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा और अपूर शर्मा 252 यह है मेरा instagram account इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूं तो आप message जितने भी लोग मुझसे connect हो कर अपना कोई भी doubt या सवाल पूछना चाते हैं वो अपूर शर्मा official 252 अपूर शर्मा official आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कीजेगा आपको मेरा group मिल जाएगा इस group में आपको daily basis पर जो है MCQ practices कराता हूँ जो के judiciary के और APO के perspective से बहुत ज्यादा important है plus इसमें मैं आपको current affairs चाहें वो legal current affairs हूँ या फिर आपके general current affairs हूँ या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं जाहें तो freshers के लिए या फिर जो है आपके एडवोकेट जो के experience एडवोकेट वाली हैं उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती है तो आप मुझसे यहाँ पर connect हो कर आज का सारा content घटा कर सकते हैं अब एक important बात कि अगर आप study IQ judiciary के live foundation batch 7 को join करना चाते हैं जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी है और इसमें admission लेने की 9 October last date है तो यह हमारा comprehensive plan है जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी वो भी 12 महिने में यह पूरा batch live रहेगा और live classes में आप अपने टीचरों से बात करके discussion करके अपने सारे doubts को solve कर सकते हैं अगर आप इस batch में admission लेना चाते हैं तो आपको APU का code use करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं admission लेने का क्या procedure होता है वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले आपको जो है Google पर जाना है और Google पर जाकर सर्च करना होगा study IQ judiciary जैसे ही आप Google पर जाएंगे Google पर जाकर आप सर्च कीजेगा phone से laptop से tap से या फिर जो है सारी चीजों से study IQ judiciary यहाँ पर जो है आपको सर्च करना होगा जैसे ही आप study IQ judiciary को सर्च करेंगे study IQ judiciary को search करेंगे हमारी original website पर जाएगा वहाँ पर आपको live foundation batch 7 का comprehensive plan लेखने को मिलता है 40,000 का ये batch है इसको आप मात्र 24,999 में 24 मंत की validity के साथ ले सकते हैं buy now के option पर जब आप जाते हैं तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के तीन अक्षर का एक promo code डालना होता है चाहें आप capital में डालें या small में डालें A, P, U मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे 24,999 में ये live foundation batch आपको provide किया जाएगा 7 में admission मिल जाएगा और ऐसे ही study IQ के जो है हर मन्त में एक live foundation batch launch होता है अगर आप भविष्च में या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई वेन भविष्च में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रहा हो तो आप जो है मुझसे मेरे telegram गुरुप पर प्रोग्राम बनाए गए हैं जिसमें आपको पूरा lot दो या तीन साल में complete कराया जाता है mentorship भी मिलती है hand return notes भी मिलते हैं legal updates भी मिलते हैं और आप अपने college time से ही तैयारी कर सकते हैं तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्धियम से payment करके इस batch को join करेंगे तो आपको APU के code को लगाने से मतलब मेरे code को लगाने से ये batch 24,999 मैं 24 मंत की validity के साथ मिलेगा प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है that is called study IQ judiciary महापक ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा तो APU के code से 2-2 courses 2 साल की validity के लिए आपको मिल रहे हैं आज ही जाकर इसमें enroll करिए पहला question आज start करते हैं statement of any person may be recorded even at the stage of investigation by administering oath of such person by the magistrate under which provision of the code of criminal procedure 1973 it has been provided किसी magistrate के बयान जाच के चरण में magistrate द्वारा ऐसे व्यक्ति को सपद दिलाकर दर्ज किया जाए सकता है डंड परक्रिया सहेता 1973 के किस प्रावदान के अंदरगत ये प्रावदान किया गया है 161, 164, 5, 162, 273 ठीक 161, 104, 5, 162 और 273 पूछ क्या रहा है यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि अगर किसी भी व्यक्ति के during the investigation क्या किये गए है statement record किये गए है तो ये सारी चीजें हमें कहाँ पर बताई गई है कि जब किसी भी व्यक्ति के statement record किये जाते है वो सारे statement किस में किये जाते है वो सारे statement section नंबर 164 clause 5 के दौरान किये जाएंगे जहाँ पर हमें judicial magistrate के सामने उन सारे जो है क्या रोशनी वेटा confused नहीं होना है जहाँ पर ये लिखा हो के judicial magistrate के दौर बिना कोई भी क्या कोई भी police officer अगर investigation कर रहा है तो accused से अगर क्या कर रहा है किसी भी व्यक्ति से कोई भी statement ले रहा है तो उसको sign नहीं कराया जाएगा ये 161 का फंडा है लेकिन अगर ऐसा कोई इंसान जिसकी investigation या फिर जिसके criminal trial के दौरान अगर magistrate के सामने क्या किये जा रहे है magistrate के सामने किसी भी चीज़ को record कराया जा रहा है तो वो confession होंगे और वो 164 clause 5 के according किये जाते हैं ठीक English वाली side ठीक है कल से change कर दूँगा कल से हिंदी के question इधर होंगे और English के question इधर होंगे ठीक है वैसे मैं यहां खड़ा रहता हूँ और इसके बाद शायद हिंदी वाले बच्चों को सारे question दिखाई देते होंगे moving ahead next question पर आ जाईए during the investigation of an offense committing rape medical examination of alleged victim may be done बरतकार करने के अपराद की जाँच के दौरान कथित पीड़ता की medical जाँच की जा सकती है option A केबल magistrate के आदेश पर option B आवस्चक रूप से संबंदित जाँच अधिकारी के अनरोध पर यदिव है उसे उचित समझे option C जाँच अधिकारी द्वारा अपने पुलिस अधिरीक चक की अनुमती प्राप्त करने के बाद में option D ऐसे पीड महला या उसकी उर से ऐसे सहमती देने वाले सक्षम ब्यक्ति जो की सहमती दे सके है option number A in English only on the order of magistrate necessary on the request of concern magistrate and the investigation officer after the investigation officer obtaining the permission of his superintendent of police with the consent of such woman victim or the or any person competent to give the such consent on her behalf अब देखो यहाँ पर question क्या पूछ रहा है question पूछ रहा है कि किसी के साथ में किसी भी महला के साथ में rape का offense commit किया गया है तो इस rape के offense को commit कराने के बाद उसका जो है क्या medical examination कराया जाएगा तो वो किसके द्वारा कराया जाएगा या फिर किसकी consent पर कराया जा सकता है ठीक तो यह जो है with the consent of such woman जो जिसके जो क्या है हमारे rape victim है उसके द्वारा या फिर ऐसे लोग जो के competent हैं उस मेला के बिहाव पर advice देने के लिए उनके द्वारा क्या किया जा सकता है उनके द्वारा जो है किसी भी rape victim महला का medical examination की permission दी जा सकती है clear तो option number D जो है इसका बिल्कुल सही answer है इतना समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है हा ना yes no कुछ जवाब पहले मिलेगा मुझे लग रहा है मज़ा नहीं आ रहा आज क्लास में आप लोगों को समझ आ रहा है बताओ भाई अच्छा एक genuine सा सवाल पूछ रहा हूँ सही answer देना है बिल्कुल से मैंने अभी CRPC में आपके 8 lecture करा दिये 8 lecture में आपको जो है क्या करना है 8 lecture में आपने मेरे साथ कहां तक पढ़ लिया है अभी तक आज हम 163 से आगे चल रहे है 162 से आगे चल रहे है तो 162 तक जिन बच्चों ने पढ़ लिया होगा उनको अगर CRPC का कोई doubt अब तक रहा है पिछले sections में एक बार मुझे ये बताएंगे English सही से नहीं दिख रही है यार एकदम fire मचा दो आज तो सच बता रहा हूँ इतने अच्छे question है आज के session के most important बस बिटा आज आज की class all है 154 से लेकर 176 तक बहुती most important procedure है हमारे CRPC का जहां पर सारी चीज़ें क्या होती है सारी चीज़ें यहां पर CRPC बहुती smooth होने वाला है क्योंकि अब तक हम CRPC का सबसे tough part कर रहे हैं जो कि आपको सारी चीज़ें जो है क्या होता है सारी चीज़ें जहां पर दिक्कत होती है clear अब यहां पर मुझे बताइए 5 वज़े वाली वीडियो अपलोड है हाँ जी बिलकुल वैववव सर्मा जी शिर्मी मेम की 5 वज़े वाली वीडियो पूरी तरीके से आपको यूटूब पर फ्री डिखेगी और वो जो है क्या पूरी जो है अपलोड़ेट रहेंगी और आप फ्री में उन क्लास इसको कर सकते है तो अब यहाँ पर क्या पूछ रहा है यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि रेप बिक्टिम का अगर मेडिकल एग्जामिनेशन कराया जाना है तो उसकी परमीशन किसके से ले जाएगी और इससे एक और कोश्चन बनता है चले रीड करते है अब यहाँ पर आपसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर आपसे बता रहा है कि अगर हम बात करते हैं तो जिस भी महला के खिलाफ बलतकार किया गया है या फिर उसकी कंप्लेंट पुलिस ओफीसर को प्राप्त हुई है उसके 24 घंटे के अंदर उसका जो है क्या कराया जाएगा मेडिकल एग्जामिनेशन कराया जाएगा तो जैसे ही किसी भी ओफीसर इंचार्ज को या फिर जो है किसी भी पुलिस ओफीसर को ये रिपोर्ट मिलती है कि किसी भी महला के साथ रेप कमिट हुआ है वो उसको जो है क्या करेगा ले जाकर उसका मेडिकल एग्जामिनेशन कराने की रिक्वेस्ट करेगा होगी कि वो उस महला को medical examination कराने के लिए बोलेगा ठीक the medical examination shall be conducted with the consent of the victim अब देखो पहली बात यहाँ पर क्या लिखी गई है कि अगर medical examination की बात करें तो police officer उसको recommend करेगा कि आप अपना medical करा कर आईए और अगर आप advocate है या फिर आपने कोई भी rape victim का case दिखा होगा तो वहाँ पर आपको पता चलता है कि एक medical officer के द्वारा report बनाई जाती है जिसके respect में two finger test पुराने जवानों में अभी हुआ करता था जिसको अभी recently Supreme Court ने invalid declare कर दिया है ठीक तो यह two finger test के द्वारा ही जो है क्या पहले testing हुआ करती थी लेकिन Supreme Court ने इसको क्या माना इसको पूरी तरीके से गलत माना और यह जो two finger test का decision आया है उसका landmark case है उसका नाम आपको आज जो है search करना है ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है यहाँ पर कह रहा है कि victim की consent के साथ कराए जाएगा या फिर with the consent of a competent person on her behalf या फिर जो भी competent person है अगर उसका husband है तो उसके husband से concern ली जाएगी अगर उसका husband नहीं है तो उसके जो father या फिर mother या फिर उसके कोई भी legal guardian court ने appointment cut रखे हैं या फिर other व्यक्ति जो उसके लिए responsible है उनसे क्या होगी उनसे पहले permission ली जाएगी कि आपको medical test कराना है या नहीं कराना medical test कराने का जो main motive होता है वो यह होता है कि जिससे हम यह determine कर सकते हैं पूरी तरीके से कि कोई भी महला है और उस महला के साथ अगर कोई भी rape का offense हुआ है तो वो जो है बहुत सारी चीज़े होती है उसमें DNA बगरा करके पता लगाया जाता है तो यह सारे evidences collect करने के लिए और महला को नियाय तक पहुचाने के लिए जिससे के उसके जो है क्या उसका case strong बना रहे यह सारा procedure किया जाता है और धारा 164A को जो है 2005 के criminal amendment से जोड़ा गया जो के 55 2006 को force में आया तो यह question भी आपके यहां से important हो जाते है medical जाच पीड़ता की सहमती से या उसकी और से किसी समख शुव्यक्ति की सहमती से जो है medical examination कराया जा सकता है यह बात clear हुई 164A 165A जितने भी AA वाले section है CRPC में that is the most important section क्या जितने AA वाले sections amendment से जुड़े हैं चाहे वो 164 में जुड़ा हो 165 में जुड़ा हो या फिर आपके मैंने 53A बताया था उसके बाद 54A जब हम क्या पढ़ रहे थे investigation 40 से लेकर 60 वाला part पढ़ रहे थे clear तो यह सारी चीज़े क्या है यह सारी चीज़े आपकी पूरी तरीके से AA वाले section जो amendment से जुड़े गए है वो बहुत जादा JLO के लिए important है direct ऐसे ही paper में चिपके हुए मिल जाएंगे clear moving ahead next question पर आते हैं for this purpose of section 169 of code of criminal procedure 1973 the most essential requirement is that the arrested person 167 की सबसे आवश्यक यह है कि ग्रफतार व्यक्ति option a should not be necessary to produce physically for the first time option b should be produced first time through medical electronic video linkage option c should be produced before in person for the first time option d should be produced in person for the first time and subsequently through the medical medium of electronic video linkage according to the direction of magistrate ठीक तो यहां पर चार question आपको देखने को मिल रहे है हिंदी वाले आराम से इसको पढ़ने किसको नहीं दिख रहा एक बात एक एक मिनट पढ़ना बाद में पहले यह बताओ बोर्ड साफ नहीं दिख रहा है कि आज बोर्ड साफ दिख रहा है अप लोगों को yes और no एक बच्चे को साफ नहीं दिख रहा है और बार बार repeatedly वो comment कर रहे हैं तो क्या उनका net की तरफ से कोई disturbance है या सारे ही students को नहीं दिख रहा है दिख रहा है सर कोशन दिख रहा है clear है clear है अब जिन बच्चों को नहीं दिख रहा है ठीक है अब एक बार ध्यान से सुनो जिन बच्चों को नहीं दिख रहा है मेरी तरफ से पूरा 1080 HD का वीडियो आप लोगों के लिए जा रहा है आप अपने YouTube के साइड में एक settings का वटन ह होगा वहाँ पर जाओ वीडियो क्वालिटी को बढ़ा कर 720 कर दो ठीक तब आपको पूरी तरीके से दिखने लगेगा clear ठीक मेरी तरफ से कोई disturbance नहीं है बाकी लोगों को सारी चीज़े देख रही है ठीक तो अगर हम बात करें देखो 167 का बहुत बड़ा रोल है और इस 167 को समझना जो है बहुत typical है और इसके साथ बहुत सी चीज़े 167 में बताई गई है तो अब 167 पर major focus रखना आपको यहां 15 मिनट 20 मिनट आप जो है हमें बिलकुल focused रहके इस चीज़ को मेरे साथ करना है अब यहां पर क्या कह रहा है कि requirement क्या है किसी भी arrested person को as per the 167 सबसे पहली बात जानो सबसे पहली बात क्या कहती है कि कोई भी व्यक्ति अगर arrest किया गया है उसको 24 घंटे के अंदर क्या करना ठीक क्या करना होगा judicial magistrate के सामने उसको पेश करना होगा 24 घंटे के अंदर लेकिन इसमें कौन सी चीज जो है क्या कौन सी चीज incorporate नहीं की जाएगी जब हम किसी भी accused को arrest करेंगे और उसको travel करके जो है दिल्ली की पुलिस जो है यहां से गई थी और उसको arrest किया गया आगरा में ठीक तो आगरा में arrest करने के बाद में उसको जो है लगबग साड़े 4 घंटे जरनी में लगे और यह साड़े 4 घंटे के बाद उसको दिल्ली पुलिस ठाने में लाकर बिठा लिया गया उसके बाद उसको क्या करना होगा उसको जब से वो थाने में पहुचा है तब से जो journey का time होगा ये time इसमें include नहीं किया जाएगा याद रखना यहां से question बनता है कि जो journey का time होगा या फिर जो traveling time होगा वो इसमें include नहीं होगा ठीक तो यहां पर जब से produce किया गया है जब से लाया गया है police station में या फिर respective authorities के सामने उसके 24 घंटे में judicial magistrate के सामने उसको produce करना होगा वरना उसके जो CRPC के basic natural rights हैं वो पूरी तरीके से क्या माने जाएंगे पूरी तरीके से जो है violate माने जाएंगे और उसके पास अधिकार होगा कि वो high court को और supreme court को उसके relative अगर judicial magistrate के सामने पेस नहीं किया गया है तो तब तक जो है क्या तब तक उसको उसके लिए heaviest corpus की heaviest corpus की rate जो है supreme court और high court में डाल सकते हैं clear तो ये भी एक accused person की family का और उसका right होता है अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि traveling time को exclude किया जाता है JLO वाले बच्चे ध्यान देंगे paper में ऐसे ही पूछा जाएगा कि जो traveling time होगा उसको हम include करते हैं या फिर exclude करते हैं एक word का फरक होता है कि उसको हम इसके अंदर नहित करेंगे या फिर अनित करेंगे मतलब include नहीं करेंगे ठीक तो यहाँ पर सबसे पहल पहली बार क्या किया जाएगा पहली बार जो है in person appear कराया जाएगा कैसे in person मतलब जो भी police officer उसको arrest करके लाया है और वो जो है अपने judicial magistrate के सामने उसको ले जाएगा और judicial magistrate के सामने ले जा करके क्या किया जाएगा judicial magistrate के सामने 24 गंटे में कितना 24 गंटे से पहले before 24 hour produce करना होगा और उसके बाद में judicial magistrate साब के पास यह power होगी कि वो चाहें उस व्यक्ति को जो है judicial custody में भेज दें याद रखना दो तरह के की custody होती है एक होती है judicial custody और एक होती है क्या police custody police custody को क्या बोला जाता है remand बोला जा तो वहाँ पर उसको दिखाना होगा कि अगर इस व्यक्ति को हम जो है अपनी custody में रखेंगे investigation के दौरान तो कितने दिन की police custody magistrate के द्वारा दी जा सकती है तो judicial magistrate हमारे 15 दिन की custody दे सकते है बिटा कितने दिन की याद रखिएगा 15 दिन की जादा judicial police custody मतलब revenge allot की जा सकती है और अगर ऐसा होगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि 15 देश और अगर executive magistrate सब सपोस करिये जिस police का थानेदार उस व्यक्ति को लेकर आया है और वहाँ पर जो है क्या वहाँ पर जिस जो भी magistrate उसके case को try करने के लिए competent हैं वो है नहीं तो उस समय executive magistrate के कारेकारी magistrate के सामने उस व्यक्ति को produce किया जाएगा और executive magistrate कितने दिन के लिए सात दिन के लिए किसी भी व्यक्ति को remand में भेज सकते हैं मतलब police custody में भेज सकते हैं I hope इतनी चीजें आप लोगों को समझ आई होंगी इतनी चीजें समझ में आगई 167 के respect में जी thank you आगे चले अब कुछ और बात याद रखने वाली हैं क्या क्या याद रखने वाली हैं तो सबसे पहली बात अभी हमने पढ़ ली कि हम journey के time को exclude कर देंगे दूसरा पहली appearance को in person कराये जाएगा और उसके बाद अगर judicial magistrate की जरूत नहीं है तो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के थुरू आप इसको जो है क्या करते रहना वीडियो कॉन्फरेंसिंग के थुरू आप इसकी appearance कराते रहना तो वो सारी चीजे भी की जा सकती है ठीक उसके बाद मैंने आपको बताया कि यहाँ पर 15 दिन की custody किसके साथ कौ कर सकते हैं that is clear अब आते हैं पांचवे important point पर पांचवे important point की कहानी बहुत लंबी है पहले इसका answer डून लीजिए option number D सबसे पहले first hearing पर उसको जो है in person in person मतलब व्यक्तिगत रूप से क्या किया जाएगा व्यक्तिगत रूप से लाया जाएगा ठीक तो यहाँ पर क्या बता सकते हैं clear sir आप हमेशा 6 वजे class लेते हो बताईए दोस्तो असोग जी पूछ रहे है क्या मैं 6 वजे daily class लेता हूं मुझसे पहले एक faculty आपके लिए और class लेते हैं वो CRPC का bear act आपको पढ़ा रहे हैं jail के लिए ठीक अब देखो यहाँ पर option D इसका जो है सही answer हो गया moving ahead next question को अब यहाँ पर कुछ और important चीजों को आपको मेरे साथ समझना होगा क्या क्या वो चीजें हैं ठीक चार question अब तक मैंने आपको बता दिये जो इससे related बनते थे अब देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति को arrest किया गया किसके द्वारा police officer के द्वारा police officer अपने respective place पर या फिर जह इस व्यक्ति को लगवक कितने 24 घंटे के पहले 24 घंटे खत्म होने से पहले judicial magistrate साप के सामने क्या किया गया judicial magistrate साप के सामने पेस किया गया judicial जुडीशल मजिस्टेट साव ने सपोस करिएगा कि 15 दिन की पुलिस कस्टडी देदी कि इस व्यक्ति को रिमांड पर रखा जाएगा और अगर जुडीशल मजिस्टेट साव नहीं थे तो इनको एक्जीक्यूटिव मजिस्टेट के सामने ले जाना ही ले जाना पड़ेगा क कि यह क्या है 24 घंटे का जो रूल है वो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाता है अगर 24 घंटे में उस व्यक्ति को नहीं ले जाया गया तो उसके पास अधिकार होगा आर्टिकल 226 आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट में हेविस कॉर्पस फाइल करने का या फिर हाई खामने अगर जाते हैं तो एक्जीक्यूटिफ मेजेस्टेट घया करेगा सिर्फ सेवन डेस की पुलिस कस्टरडी को अलोट कर सकता है मतलब इस व्यक्ति को साथ दिन की रिमांड तख भेजा जा सकता है लेकिन अगर साथ दिन में एक्जीक्यूटिब मेजेस्टर के साथ दिन अगर खतम हो रहे होंगे और उसको police officer को और अपनी custody को क्या कराना है और अपनी custody को increase कराना है ठीक मान लो उनको 7 दिन और चाहिए कि वो जो है 7 दिन अभी और investigation करना चाहते हैं या फिर 3 दिन अभी और investigation करना चाहते हैं तो इसमें आपको देखने को मिलेगा कि उसको जो ह executive magistrate के सामने से judicial magistrate के सामने पेस किया जाएगा जिनके पास case को try करने का jurisdiction होगा और उसके बाद में जितने दिन की चाहे वो 3 दिन की मागे, 4 दिन की मागे, 5 दिन की मागे, 6 दिन की मागे, 7 दिन की मागे और maximum 8 दिन की माग सकता है ठीक तो इसकी जो है police remand को क्या police remand को भी लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जब भी कोई भी चाहे जुडीशियल मजिस्टेट हो या एक्जीक्यूटिव मजिस्टेट हो डायरेक्टली क्या 15 डेस की रिमांड जर्नली तोर पर नहीं देते हैं ऐसे ही एक्जीक्यूटिव मजिस्टेट की जो मैक्जिमम् पावर फिर पुलिस ने कुछ excuse दिया कि भाई investigation के लिए और जादा हमें time चाहिए अभी हो नहीं पाई है तो जो है इसको increase कराया जाता है लेकिन maximum 15 दिन से जादा इसको increase नहीं किया जा सकता अब 15 दिन के बाद माल लीजिए investigation complete नहीं हुई clear investigation 15 दिन के अंदर पुलिस complete नहीं कर पाई तब क्या होगा तब जो है जो हमारा magistrate होगा come come to the next point most important point for the jail student ठीक अब देखिए यहां से आईए आगे अब suppose कीजिए पुलिस कह रही है कि भाई हमको investigation करने के लिए extra time चाहिए क्या चाहिए extra time पुलिस को चाहिए तब क्या होगा तो पुलिस कस्टडी का time period कितना है CRPC में remand का time period maximum क्या है हमारे 15 दिन है ठीक तो 15 दिन खतम होते ही उस व्यक्ति को दुबारा से judicial magistrate के सामने पेस किया जाएगा और judicial magistrate फिर उसको क्या करेंगे judicial custody में भेज देंगे अब बहुत सारे लोगों को ये doubt आएगा कि ये judicial custody और हमारे police custody में क्या अंतर है अब देखो यहाँ पर इस चीज को छोटे सी बात में समझ लो कि judicial custody और police custody का मतलब क्या है police custody जो भी हमारी investigating agency है ठीक investigating agency suppose करिए police है ठीक तो police के पास जो थाने का lock up होगा उसमें आपको 15 दिन रखा जाएगा या फिर आपकी investigation CBI कर रही है या SIT कर रही है ठीक तो ये क्या है ये हमारी special agency है तो ये भी 15 दिन तक जादा से जादा अपने पास उस व्यक्ति को रख सकती है investigation के दोरान और उसके बाद जो judicial magistrate होते हैं पंदरा दिन के बाद क्या करेंगे judicial custody अलोट कर देंगे ये क्या होगा ये जो proper jails आप देखते हो ना के central jail of the hard ठीक तिहार jail या फिर state की ब्यार की state jail या फिर आपके district jail तो जो jailer होता है यहां पर किसके पास रह रहा है जो भी हमारा I.O. होगा I.O. की custody में वो व्यक्ति रहेगा जब तक हमारी remand चल रही है लेकिन जैसे ही क्या होगा जैसे ही judicial custody की बात आएगी वैसे ही ये जो है इसको proper jail में send कर दिया जाएगा और investigating authorities के पास से इसकी custody jailer के अंडर चली जाएगी that is clear? इतनी चीज clear हुई? सर पुलिस remand के द्वारा डंडे से पिटाई की जाती है किसकुमार जी that is the old concept अब जो है डंडे से पिटाई पुलिस remand में भी नहीं की जाती ठीक? अब यहाँ पर इसके बाद एक concept आता है कि default will का rise curve arise होता है अब यहाँ पर आपको बहुत ही important और interesting चीज मेरे से समझनी है इतना diagram अगर clear हो गया हो तो एक बार फटाफट से session को like कर दो और जबर्जस तरीके से अपने दोस्तों के साथ share कर दो जल्दी से अब यहाँ पर accused के पास default bail का rise कब उठेगा? कब उसका अधिकार होगा कि वो default bail ले सके clear सबको मजा आरा CRPC पढ़ने मे CRPC पढ़ने में मजा आरा है या नहीं आरा? अब देखिए यहीं से connect करते है default bail के right को ठीक और default bail का concept यहीं समझ लेते हैं क्योंकि यहीं पर बहुत ज़्यादा important चीज़े हमें default bail की पूछी गई है ठीक इस diagram को बना लेना screenshot लेकर अब आते हैं हम जो है default अब देखो यहाँ से procedure शुरू करेंगे आगे ठीक है अब यहाँ तक के diagram को आप भूल जाएए और यहाँ से आगे continue करेंगे मैं इसको rough करने जा रहा हूँ clear कर दूँ न rough इसको rough करने जा रहा हूँ ठीक अब वहीं से procedure को शुरू करते हैं suppose अब आईए यहाँ पर बहुत ही important और interesting चीज़ बता रहा हूँ याद हो जाएगी आजी और इसके respect में जितने भी चीज़ें होंगे वो सारी चीज़ें आप जो है समझिएगा अब यहाँ पर 15 दिन की police remand थी वो अब खतम हो चुकी है judicial magistrate के सामने accused व्यक्ति को दुबारा से पेस किया गया है और जैसे ही यह पेस ही हुई judicial magistrate सामने कह दिया कि आपकी investigation कितने दिन भी चलती रहे हमें इससे कोई मतलब नहीं है अब आप इस व्यक्ति को नहीं अपने पास रख सकते ठीक तो वो जो judicial custody कब allot की जाएगी इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है ऐसे सारे व्यक्ति जिनने offense कमिट किया है कौन सा offense कमिट किया है जहां पर हमारी less than 10 year of imprisonment के offense उन्होंने किये है clear यहां पर समझना दो concept समझाने की बहुत ज़्यादा important तरीके से कोशिश कर रहा हूं क अगर ऐसा कोई offense है जहां पर 0 से लेकर 10 साल तक के कम offense किसी भी व्यक्ति ने कर रखे हैं तो उसको जो है क्या उसको 60 दिन से कितना total जो है 60 days तक की judicial custody में भेजा जा सकता है इसका मतलब अब judicial magistrate के उपर भी foundation लगा दी गई है कि police अपनी investigation report 60 दिन के अंदर नहीं submit करे तो उस के पास अधिकार होगा यहां पर जैसे ही 60 दिन complete होंगे कि वो व्यक्ति जो है default bail की application court के सामने रख सकता है clear लेकिन अगर अपराद ऐसा है जिसमें punishment कितनी है 10 साल से अधिक और हमारी death penalty तक की punishment है तो इस case में आपको देखने को मिलेगा कि judicial magistrate जो judicial custody में भेजेंगे वो total 90 दि के लिए उस आदमी को भेज सकते हैं और उसके बाद भी पुलिस ने अपनी investigation को complete नहीं किया है तो इस व्यक्ति के पास default bail का right arise हो जाता है clear तो यह बात याद रखनी है कि default bail का right कितने दिन में judicial custody अब यहाँ पर दो चीज़े आई 60 दिन में 10 साल से नीचे के offenses में क्या होगा default bail में जाएंगे और दूसरा हम जो है 90 दिन में 10 साल से उपर की punishment में default bail में जाएंगे इसका मतलब judicial custody कब तक दी जा सकती है अपनी investigation को complete करके final report submit कर दी है तो वो final report जब judicial magistrate साब के सामने पहुचेगी इसके बाद वो अपना judicial mind apply करेंगे और charge framing करके क्या कर देंगे issue जो है फ्रेम करने charge frame करने के बाद जो है उसका trial start कर देंगे ठीक और अगर trial start हो चुका है final report जो है submit हो चुकी है इसके बाद में जो ये accused होगा उस पर 90 वे दिन और 60 वे दिन ये कहने का अधिकार नहीं होगा कि मुझे यहाँ पर क्या करिए मुझे यहाँ पर आप जो है default bail दीजिए clear अगर पहले 60 दिन से पहले ही 10 साल से कम के offenses में और 90 दिन से पहले 10 साल से ज्यादा के offenses मे पुलिस ने अपनी जो है क्या कर दी है final report submit कर दी है judicial magistrate को तब जो है default bail का right जो है नहीं दिया जाता ठीक तो यहाँ पर फिर उसके बाद judicial magistrate जो है उस व्यक्ति को कितने भी दिन की judicial custody में आगे रख सकते हैं और जितने लोग इन सारी situations में 2-3-3 साल से judicial custody में पड़े हुए है इनको क्या बोला जाता है इनको बोला जाता है अंडर trial prisoners ओके क्या बोला जाता है इन सारे लोगों को बोला जाता है under trial prisoners clear हुआ इतना यह है पूरा 167 ठीक यह क्या है यह पूरा हमारा देखो यहां पर प्रग्या जी का सवाल आया है कि सर डेफॉल्ट डेफॉल्ट वेल magistrate को जो है पूरी तरीके से देनी पड़ेगी उसके उपर बर्डन है या नहीं तो देखो यहां पर एक चीज़ समझना default वेल का right अगर arise हो चुका है तो देनी पड़ेगी लेकिन इसके बहुत सारे लूप पूल्स होते हैं जो system में होते हैं उससे पहले ही पूलिस जो है investigation का जो है कुछ पार्ट submit कर देती है और उसके बाद उसकी magistrate की जो power है वो judicial का study में उस व्यक्ति को under trial prisoner की तरह रखने के लिए बढ़ा दिया जाता है ठीक तो यह actual situation अगर arise होती है तो देनी पड़ेगी और arise नहीं हो इसी बज़े से जो है क्या इसी बज़े स यहां पर बहुत सारे जो हो system के loophole से उनका इस्तमाल किया जाता है clear ठीक आया मजा इससे related यह हमारा total क्या पढ़ा दिया मैंने 167 पढ़ा दिया 167 clear हो गया जितनी बातें इसमें बताई गई थी वो बातें मैंने आपको सारी एक एक चीज इसकी जो है क्या कर दी खोल के रख हो जितने भी paid class के बच्चे हैं उनको पता होगा कि CRPC जो है कैसे पढ़ाई जाती है ठीक चलो आगे चलते हैं next question पर अब देखो यह मैंने अब पूरा आपको 167 समझाना था समझा दिया है अब यहां से 167 से related जितने भी question आएंगे ध्यान से पढ़िएगा और गलत मत जल्दी जल्दी अब class को आगे बढ़ाते हैं next question the investigating officer shall within the 24 hour of the arrest of a person transmitted to the nearest magistrate a copy of entries in the daily related to the case along with the accused if the investigation is completed within 24 hours not completed within 24 hours not required changed by the competent authority to the another investigation officer जांच अदिकारी किसी व्यक्ति की गिरफतारी के 24 घंटे के बीतर निकटतम नियायक मजिस्टिट को उस मामले से संबंदर डायरी में प्रविष्टियों की एक प्रती आरोपी के साथ बेजा यद जांच चल रही है 24 घंटे के बीतर पूरी की गया 24 घंटे के बीतर नहीं हुई आवस्चक नहीं है समक्ष प्रादीकरण द्वारा दूसरे जांच अदिकारियों को बदल दिया गया ठीक तो अब यहां पर क्या पूछा गया है अगर ऐसी सिचुएशन है कि किसी भी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने किसी परसन को अरेस्ट कर लिया गया है और आपको नहीं मिलती है तो मेरे टेलिग्राम गुरूप अपूर्व शर्मा पर कनेट करें ए पी यू आर वी ए अपूर्व शर्मा ओफिशियल यहां पर मैं आपको पहले से ही क्लास की इन्फॉर्मेशन दे देता हूं वैसे जो डेली मेरी क्लास की टाइमिंग है देट इस स तो आप डेली छे वजे मुसाम को मुझसे जुड़ सकते हैं तो अगर हम यहां पर इस केस की बात करें तो जुडीशल मजिस्टेट इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को अगर ऐसा लगता है कि वो जिस भी व्यक्ति को पकड़ के लाया है और 24 गंटे में इन्वेस्टिगेशन पूरी हो जाएगी तो उसको जुडीशल मजिस्टेट के सामने उस व्यक्ति को जो है क्या जुडीशल मजिस्टेट के सामने उस व्यक्ति को पेस करने की जरूरत नहीं है जब क्या हमारी इन्वेस्टिगेशन 24 गंटे के बाद जा रही है और complete नहीं हो पारी है उस समय जो ह be completed within 24 hours the largest period for which an accused can be remanded to the police custody ठीक जब जा 24 गंटे के भीतर पूरी नहीं की जा सकती है तो ROP को पुलिस हिरासत में भेजे जाने की सबसे बड़ी अबदी क्या है 10 दिन, 13 दिन, 15 दिन या फिर 30 दिन ये कोशन किसी का गलत आंसर ना आए मैं आशा करता हूँ कि इतनी देर समझाने के बाद अब कोई भी student इसका wrong answer नहीं करेगा क्या answer है C is the correct answer 15 दिन से जादा judicial magistrate जो है custody grant नहीं कर सकते that is the maximum limit और अगर in practical देखोगे तो judicial magistrate भी जादा person जो है क्या जादा टेंशन नहीं लेते maximum पुलिस रिमांड को सिर्फ वर सिर्फ 14 दिन के लिए ही अलोट करते हैं जिससे कि जो उसका 15 दिन का जो अधिकार है वो वाइलेट ना हो जाए और उसके बाद वो जो है आगे उपर हाई कोट और सुप्रीम कोट में नहीं चला जाए तो C is the correct answer of this question लेकिन हमारे bare act की जो language है वो total number कितने है 15 days है that is the most important thing of the prelims point of view जहाँ पर objective question जेलो में आपसे पूछे जाएंगे next question पर आईए फटावट से under section 167 of CRPC and executive magistrate empower to grant a remand for a maximum period यहाँ पर क्या कह रहा है के कारे-कारी magistrate की अधिक्तम अबदी remand को देने की कितनी है 15 दिन, 9 दिन, 7 दिन या फिर ननौब दियेवा 15, 9, 7 या फिर उपरुक्त में से कोई नहीं एक चीज में यहाँ पर बताने भूल गया था वो अभी बता दूँगा ठीक है देखो साथ दिन executive magistrate जादा से जादा जादा क्या police remand को apply कर सकता है मतलब police remand में किसी भी व्यक्ति को साथ दिन तक ही maximum भेजा जा सकता है उसके अलावा executive magistrate के पास यह power नहीं होगी अब यहाँ पर एक चीज समझेगा कि अगर executive magistrate साहब को जो है क्या judicial magistrate साहब है नहीं उस time पर police officer किसी भी व्यक्ति को क्या करके आया पीओ जो है हमारा किसी भी व्यक्ति को लेकर आया executive magistrate ने पहले तीन दिन की ग्रांट कर दी उसके बाद जो है दो दिन की और ग्रांट कर छे दिन हो गई total अब क्या हुआ उस समय पर जो है क्या उस समय साथ और एक दिन अब बचराए बस ठीक है एक दिन बचराए और साथवे दिन भी judicial magistrate है नहीं छुट्टी पर है तो इस case में क्या होगा इस case में सिर्फ वो एक दिन का और extension कर सकता है माल लीजिए साथवे दिन के लिए आगे बढ़ा दे अगर नहीं प्रडियूस हुआ तो साथवे दिन ही जो है डिफॉल्ट बेल का राइट जो है एक्क्यूस्ट परसन के पास आ जाएगा अगर उसको आगे बढ़ाया गया अगर उसको जो है क्या आगे नहीं बढ़ाया गया judicial magistrate के सामने तो साथव पीरिड ऑफ 90 देज दूरिंग इन्वेस्टिकेशन इन केस ऑफ ऑफेंस पनिशेवल विद डैथ विद दी इंप्रिजमेंट ऑफ लाइफ विद दी इंप्रिजमेंट फॉर अ टर्म नॉट लेस देन 10 येर्स ओल अवफ दी अबब सी आर पीसी की धारा एक्सो वन सिस्टी जहाँ पर डैथ पिनल्टी लाइफ इंप्रिजमेंट और 10 साल से ज़्यादा की इंप्रिजमेंट है वहाँ पर जो जुडीशियल मैस्ट्रेट की पावर है किसी भी विद्यक्ति को जुडीशियल कस्टडी में भेजने के लिए वो कितनी है 90 दिन तक एक्स्टेंड की जा स रखती है तो option D जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है clear इतनी चीज़ें clear हुई देखो 167 ही पड़ रहा है most important section है हमारा ठक गया मैं भी बोलते बोलते समझाते समझाते clear हो गया ना आप कोई गलती तो नहीं करके आएगा किसी भी पेपर में 167 में ठीक चलो session को like करती है अगरो यार इतनी देर महनत करनी पड़ती है इतनी देर चिला चिला के आप लोगों को पढ़ाना पड़ता है तो at least session को like करना तो आप लोगों का बनता है please like the session as soon as possible then we will go ahead for the next question चलिए next question पर आईए moving ahead what does not expect transit remand denotes transit remand का अर्थ क्या नहीं है ये पूछा जा रहा है option A it is a transfer of the prisoner from one to another jail option B it is a transfer of criminal cases from one court to another option C it is taking out and accused by the police from one state to another state option D it is taking out of the accused from court to the prison transit remand के बारे में पूछ रहा है यह कैदी का एक jail से दूसरे jail में स्थांतर्ण दूसरा यह एपरादिक मामले का एक नियाले से दूसरे नियाले में स्थांतर्ण तीसरा यह पुलिस दौरा एक आरोपी का एक राज्य से दूसरे राज्य में ले जाना option D यह अभिवक्त की अदालत को jail तक ले जा रहा है ठीक बताईए फटाफट से अभिवक्त को अदालत तक ले जाना यह है transit remand का meaning transit remand क्या होती है जल्दी से कोई explain कर पाएगा फटाफट से किसी चीज़ की जरुवत नहीं है बस आप लोग live जुड़े रहें session को like करते रहें यही जो है सारी चीज़े है ठीक ना चाय की जरुवत पढ़ेगी ना पानी की डेली भी नहीं पढ़ती ना तो आज भी नहीं पढ़ने वाली है फटाफट से जल्दी से इसका आंसर बताईए देखो यहां पर कह रहा है कि transit remand क्या होगी एक व्यक्ति को जो है एक prison से दूसरे prison में लाना transit remand के अंदर आता है दूसरा एक accused person को एक station से दूसरे state के police station ले जाना ये भी transit remand में आता है एक व्यक्ति को court से जो है क्या prison में ले जाना ये भी transit remand के अंदर आता है लेकिन जो हमारा option number भी है it is a transfer of a criminal case from one court to another court this concept is called as transfer of cases from one court to another court ठीक है तो option number B जो है क्या हो जाएगा B is the correct answer बाकि जो सारी चीज़े हो रही है वो जो है किसके respect में हो रही है एक व्यक्ति जो accused है उसको travel करने के बीच में हो रही है इसी बज़े से आप यहां पर जो है इन दो option number B जो है क्या इसका जो है बिल्कुल सही answer है ठीक CRPC में कहीं define नहीं है कुछ चीज़े CRPC में define नहीं होती या फिर IPC में define नहीं होती तो उनका जो है क्या हम logical interpretation देखते हैं और logical interpretation हम अपने आप से कभी किसी चीज़ का नहीं बनाते यह logical interpretation के question जो है Supreme Court के recent और landmark judgment से निकल कर आते हैं और जब भी कोई landmark judgment होता है वहीं से यह question जो है आयोग आपके लिए create करके रखता है जिससे कि उसका सही answer students को बताने पर कोई दिक्कत ना हो और अगर student उस पर objection डालते हैं तो ऐसे cases में क्या होगा ऐसे cases में Supreme Court के उस judgment को court किया जाता है ठीक तो आप यह मस सोचिए कि जो CRPC में नहीं लिखा वो JLO में पूछा नहीं जा सकता CRPC से related कुछ अधर चीज़ें है important case loss जो आपको पूछे जाएंगे important legal maxim आपको पूछी जाएंगी important legal word जो CRPC के respect में चाहे procedure से related हो चाहे trial से related हो चाहे MCQ से related हो सारी चीज़ें आपको पूछी जाती है clear option B is the correct answer transit remand के बारे में पढ़ लेते हैं transit remand का अर्थ है किसी व्यक्ति को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाकर उस व्यक्ति को पुलिस की हिरासत में देना ठीक तो यहाँ पर simple भासा में समझे transit remand का मतलब क्या है कि एक व्यक्ति को दूसरे इस्थान से ले जाकर जो भी time period होगा उसको transit remand बोलेंगे और उसको जो है क्या अपने हिरासत में देना तो उस गिरफतार व्यक्ति को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर लिए दूसरे इस्थान पर जाने के लिए वारंट जारी किया जाता है उसे transit वारंट कहा जाता है transit वारंट का केसे समझ में आ गई होंगी ठीक transit remand हो गया चलिए आगे चलते हैं next question पर which section of CRPC investigation officer must be maintain a case diary अब देखो यहां पर आप हमारे 167 के बाद हमारा 171, 172 और 173 most important provision है जहां पर हमें question बार बार repeatedly देखने को मिलता है ठीक तो यहां पर आप समझेगा क्या कह रहा है कि police investigation officer जो होगा हम यो जो होगा उसको case diary maintain करनी होगी तो वो case diary जो है कौन से section के तहत वो maintain करता है सबसे पहले एक तो case diary होती है case diary में जो भी investigation क्या होगा जो भी investigation officer होगा वो सबसे पहले उसने पहले दिन वो कहां पर गए दूसरे दिन वो कहां पर गए तीसरे दिन वो कहां कर गए किस किस witnesses से बात की क्या क्या चीजें एक्यूज ने बताई कहां कहां पर एक्यूज के जो भी ओफेंस के जो क्या हमारे सारे ओजार थे उनको एकटा किया गया ठीक तो ये सारी चीजें पूरे इन्वेस्टिगेशन के फैक्ट जिस दिन से एफाईयार लॉज होई है उस दिन से जब तक फाइनल रिपोर्ट नहीं बन जाती कोई भी एक्टिविटी पुलिस ओफीसर या इन्वेस्टिगेशन ओफीसर उससे रिलेटिड करता है वो सारी चीजें जो है कहां पर केस डायरी में रिजिस्टर की जाती है दूसरा होता है हमारा दूसरी डायरी कौन सी होती है एफाईयार रिजिस्टर एफाईयार रिजिस्टर का एक पूरा परफॉर्मा होता है बाकाइदा हर पेज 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 नंबर लिखा होता है जहां पर अगर कोई भी ऐसा मैटर जो के 154 के अ पहली हो गई case diary, दूसरी हो गई क्या कहते हैं, हमारी FIR diary, और तीसरी diary पर आईए, तो तीसरी diary किसके respect में बात करती है, तीसरी diary होती है, non-cognizable offenses के register, ठीक है, ये भी state government प्रोवाइड करती है, और इसके भी prescribed format होते है, इसकी जो FIR है, वो 155 के तहत लिखी जाती है, तो ये तीन तरीके की basic diary हमें देखने को मिलती है, अब investigation और cases diary का काम क्या होता है, जब कोई भी IO investigation complete कर लेता है, और अपनी final report submit कर देता है, उसके बाद हमें देखने को मिलता है, कि इसके trial जो है, काफी लंबे समय तक चलते हैं, और काफी सालों बात इनकी जो है, क्या होती है, hearing होती है, तो जो भी चीजें उसने investigation के दौरान की हैं, क्योंकि investigation officer के पास workload बहुत है, तो वो जो है बहुत सारे cases को deal कर रहा है, तो जिस समय वो दुबारा से उस case के लिए, suppose करिए, चार साल या पांस साल बाद उसकी date लगी और वहाँ पहुचा, तो उसको वो सारी चीजें याद कैस रहेंगी, इसी बज़े से इस case diary को maintain कराया जाता है, कि वो उसको एक बार peripheral view लेके उस case का जा सके, जिससे के उसकी जो है memory refresh की जा सके, ठीक, तीसरी diary, कौन तीन डायरियों के बारे में अब तक बता दिया, चौती डायरी होती है, एक station पर normal diary, ठीक, इस normal diary में क्या लिखा जा इस diary में पूरे police station का लेखा जोका रखा जाता है, including the, चाहें कोई भी officer हो, जो वहाँ पर तैनात है, तो उन सारे officer का लेखा जोका कहा रखा जाएगा, हमारी एक police station की reporting diary के नाम से इसको जाना जाता है, इसमें रखा जाता है, clear, तो ये basic चार तरीके की diary CRPC में आपको देखन को मिलती है, clear, और जो भी statement हमारे case diary में police officer के द्वारा लिखे जाएंगे, वो as a evidence किसी भी व्यक्ति के against में use नहीं किये जा सकते, ठीक, ठीक, case diary को police report कहते है, that is not good, that is, ऐसे बिल्कुल सही statement नहीं है, case diary अलग होती है, police report अलग होती है, ठीक है, police report 173 में, पूरे incident का ब्योरा with all the things लिखी जाती है, case diary police officer अपनी चीजों को ध्यान में रखते हुए, मैं इतने बज़े उठा, फिर मैंने accused के घर पे गया, उसको वहाँ से लिया, फिर वहाँ से मैंने उससे पूछा, पूस्तास करने के बाद मैं वहाँ से, हम जो है, एक नदी के पास गई, वहाँ पर एक पूराना सा पेड था, पेड के नीचे उसने चाकू से मडर किया था, वो चाकू घाड रखा था, तो वो सारी चीज़े मैंने recover की, और recover करने के बाद मैं उसको police station लेकर आ गया, फिर मैंने इसको हिरासत में रखा, हिरासत में रखने के बाद 24 गंटे के सामने पेस किया, judicial magistrate के सामने जो है, इसको पेस करने के बाद मैंने police remind मागी, police remind मागने के बाद 3 दिन की पहली police remind मिली, 3 दिन की पहली police remind के दौरान हमने और investigation देखना सुरू किया, उसके बाद हमें बहुसी चीज़े देखने को मिली, जहां पर हमने जहां पर गटना गटे हुई थी, वहाँ पर मैं पहुचा, मैंने वहाँ से evidences collect हुए, जो भी dead body मरी पाई गई उसके fingerprint इस चाकू पर, जो है क्या, इस व्यक्ति के चाकू से बिलकुल match करते हैं, चाकू के symptom ऐसे ही हैं, उसके बाद में, 3 दिन के बाद हमने दुबारा इसको court में present किया, court में present करने के बाद में, हमने 3 दिन का further extension मागा, फिर further extension में इसने हमने पूछा, कि वहाँ पहाँ पर कौन-कौन से लोग मौजूद थे, फिर हम आई बिटनेस के यहाँ गई, यह सारी चीजें हुई, तो पूरा लेखा जो खा, पूरा लेखा जो खा, इस diary में, अपनी जान समझ राइट, चलो, तो अगर हम बात करते हैं, केस डाइरी की, तो केस डाइरी का कौनसेप्ट हमें, 172 में देखने को मिलता है, बेसिकली क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में, यह 3 important बहुत ज़्यदा डाइरी होती है, इसका तो कबस जो है, पूलिस स्टेशन की एक तरह से अटेंड investigation officer to keep a diary and enter the procedure of the investigation, this daily, this diary is called as the case diary or the special diary or police diary or a station house report, ठीक, इसको जो है, चार नाम से जो है, जाना जाता है, लेकिन बेसिकली चार डाइरियां हमारे police station में देखने को मिलती है, चलो, next question, the police diary under section 172 of CRPC 1973 is used for which one of the following thing, for collection of evidences, for recording the statement of the witness, for aid and inquiry or trial to the court, for aid and investigation to the police, ठीक, डन पड़ गया सहेता 1973 की धारा 172 के ताहत, police diary का उप्योग निम लिखित में से किस चीज के लिए किया जाता है, साख शेकत्रित करने के लिए, गवाहों के बयान दर्च कराने के लिए, नियाले में, जांच या मुकदमे को सहाइता देने के लिए, police को जांच में सहाइता के लिए, police diary का report, अभी मैंने आपको बताया, क्या report, police diary का क्या काम होता है, police officer की investigation में, जो सारी चीजे हो रही हैं, उसको लिखना, और वो सारी चीजों को बताना, ठीक, तो यहाँ पर जो ये, इसका, हमारा, ये किसके लिए, inquiry और trial के समय, police officer अपनी memory को क्या कर सकता है, memory को refresh करता है, और refreshing memory का concept, evidence act के, Indian evidence act के, किस section में दिया गया है, evidence act के, refreshing memory के concept के, अगर बात करें, तो 159 of Indian evidence act, हमें, refreshing memory के बारे में बताता है, और इस question का सही answer क्या है, inquiry और trial के समय, magistrate साब, अगर police officer से कुछ पूछते हैं, तो वो इस diary के सहीयोग से, अपनी 3 साल, 4 साल, पुरानी investigation का ब्योरा दे सके, option C, जो है, इस question का बिलकुल सही, जबाब है, ठीक, option C is the correct answer of this question, बच्चा, आगे चलते हैं, next case पर, after investigation, pertaining to an offense of murder, the police files and, files a cancellation report, the report can be accepted only by the magistrate, court of session, high court, या फिर none of the above, हत्या के अपराज के संबंद में, जाच के बाद, police, रद्धी करन रिपोर्ट दर्ज कर सकती है, रिपोर्ट को केवल, द्वारा ही सुईक्रित किया जाएगा, magistrate के ससनाले के, उच्चनाले के, या फिर कोई नहीं, बताएं, investigation pertaining to murder, murder के respect में, किसके द्वारा, magistrate के द्वारा, option A is the correct answer of this question, A is the correct answer, next question, which one of the following section of CRPC 1973 is applied when the officer in charge of police station receive any information that the person has committed suicide, अब यहाँ पर क्या कह रहा है, कि CRPC 1973, निमलिकित मैं से कौन सी धारा तब लागू की जाती है, जब police station को प्रवारी अधिकारी को यह सूचना मिलती है, कि किसी भी व्यक्ति ने आत्मत्या कर ली है, 114, 114, 147, 181, किसी भी व्यक्ति ने suicide commit किया है, किसी भी व्यक्ति ने suicide commit किया है, इसकी information अगर police officer को आ रही है, तो police officer जो है, 174 के according के procedure को follow करता है, ठीक, option number B is the correct answer of this question, 174, that is not इतना important for the JLO exam, तो आप इसको एक बार, इसका peripheral, जो है क्या, Bayer Act की reading, शिर्मी में के साथ, 5 से 6 वाले session में कर लेना, moving ahead, next question पर आते हैं, which section of CRPC applies when the officer in charge of police station received the information that person has committed suicide, he immediately reported to the executive magistrate, that is given under section 174 itself, ठीक, 174 की कुछ important बातों पर प्रकास डालें, सबसे पहले क्या गह रहा है, कि CRPC का, जो हमारा section 174 है, वो किसके बारे में बात करता है, when the officer in charge of police station, and some other police officer, especially empowered by the state government, receive information that a person committed suicide, has been killed by another, and by animal, or by machinery, or by anything, ठीक, अब यहाँ पर समझने की कोशिश करो, 174 के concept को, ऐसी सूचनाएं, जहाँ पर कोई भी police officer in charge को प्राप्त हो रही है, या फिर ऐसे व्यक्ति को प्राप्त हो रही है, जिसको state government ने empower कर रखा है, वो power provide कर रखी है, जहाँ पर एक व्यक्ति ने suicide commit किया है, जहाँ पर एक व्यक्ति को, जो है, एक व्यक्ति की मौत की गई है, किसी दूसरे के द्वारा, वो मरा पाया गया है कहीं पर, लेकिन accused व्यक्ति का पता नहीं चला है, जहाँ पर किसी भी व्यक्ति की मौत हुई है, किसके द्वारा, किसी भी animal ने, जानवर ने उसको मार दिया है, या फिर जो सबसे बड़ी important बात है कि अगर किसी भी इंसान की machinery में अटक वटक के मौत हो गई है उस समय या फिर किसी भी other unnatural जो है क्या unnatural cause की वज़े से death वो व्यक्ति कर गया है तो ऐसे cases में जिस भी व्यक्ति को ये जो है क्या information provide की जाती है उस information को वो सबसे पहले किसको देता है जो उसके छेतर के कारेकारी magistrate मतलब executive magistrate होते है और फिर executive magistrate जो है क्या करते हैं उसके साथ जाकर वहाँ पर इन सारी चीजों की तैकिकात को start करते हैं clear तो option number B तो इसका सही answer हो गया और ये 176 का पूरा cracks हो गया ठीक 174 का पूरा cracks हो गया moving ahead next question पर आते हैं चलिए next question पर आईए when the officer in charge of police station receiving the information that the person committed suicide he will be immediately reported to the executive magistrate किसको कारेकारी magistrate को executed magistrate को वो तो है तुरंत से क्या करेगा report करेगा कि भाई मेरे area के अंदर फला फला जगया पर एक व्यक्ति को मिरत पाया गया है और आप जल्दी स चलिया किसी ने suicide commit कर लिया किसी जानवर ने उसको आदा खाके डाल दिया जानवर ने ठोकर मार दी तो किसी व्यक्ति की मिरत्यों हो गई ठीक तो चलिए next question पर आते हैं next question क्या है section 173 sub clause 8 of CRPC criminal procedure code deals with fresh investigation further investigation reinvestigation या फिर none of the above दंड प्रक्रिया सहता धारा 173 आठ किससे संबंदित है नाइस रेस की जानच आगे की जानच पुन है जानच या फिर उपरुक्त मैं से कोई नहीं बताइए फटाफट से 173 clause 8 is related to the आगे की जानच further investigation ठीक तो option number B is the correct answer of this question moving ahead next question पर आते हैं A was wounded in Uttar Pradesh and dies of his wound in Bhopal ठीक A को जो है क्या करा गया A को Uttar Pradesh में घायल किया गया और उसकी मिरत्त कहां पर हुई Bhopal पर जाके हुई The offense of causing is death may be inquired and tried by ठीक मिरत्त कारित करने के अपराद की जाच और मुकदमा चलाया जा सकता है एक को जो है क्या गूसा मारा और वो गूसा कहां पर मारा गया मारा गया आगरा उत्तर पिदेश में वो जाकर मरा कहां पर Bhopal में तो यहां पर cause of action जो है क्या cause of action arise कहां पर हुआ था आगरा में लेकिन उसकी cause of death कहां पर हुई भूपाल में तो मुकदमा कहां चलाया जाएगा criminal trial कहां चलाया जा सकता है जहां पर death का main incident घटेत हुआ है और जहां पर actual death हुई है उन दोनों ही जगे उत्तर पिदेश आगरा में और भूपाल में दोनों ही जगे क्या criminal trial चलाया जा सकता है clear तो option number c is the correct answer of this question एक बात important है 176 को मैंने अभी skip किया है कल class start करूँगा तो 176 से start करूँगा और फिर 190 वाले provisions को आगे करेंगे क्यों skip किया है क्योंकि आज इतने सारे concept समझा दिये हैं और आप फिर जो है क्या mingle करने लगोगे चीजों को याद आपको नहीं रहेंगे 116 छोड़ दिया है इसको जो है कब पढ़ेंगे कल की class की starting में 176 को पढ़ लेंगे और उसके question कर लेंगे फिर हम 190 से अपनी classes को start कर देंगे moving ahead next question an offense is committed by the British region on aircraft register in India the offender may be dealt with under which provision of CRPC 1973 भारत में पंजीकृत बिमाद पर एक ब्रिटिस नागरिक द्वारा अपराद किया गया अपरादी पर डंद सहिर के अपराद के किस प्रावजन के दर कारवाई की जा सकती है 188, 183, 182, 186 बताएं फटाफट से दारा 188, 183, 182, 186 सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो थैंक यू बताने के लिए महनत से पढ़ाते हैं अच्छा बुरा तो स्टूडेंट बताते हैं कि कैसा पढ़ाया जा रहा है ठीक है यहाँ पर पूछ रहा है कि एक व्यक्ति ने जो इंडिया में एरग्राफ रजिस्टर है या सिप रजिस्टर है उस पर जो है हमला कर दिया तो किस धारा के प्रावधान के अकॉर्डिंग उसके उपर जो है केस चलाया जा सकता है अगर अच्छा बढ़ाते हैं तो लाइक क नहीं किया है सेशन देखो 176 को छोड़ने का आज एक जैनुवन कारण बता दे रहा हूँ 176 भी उतना ही इंपोर्टेंट है जितना 167 इंपोर्टेंट था और जितना 172 था 173 था ठीक अब 176 को कल जो क्लास स्टार्ट करेंगे उसकी नेक्स्ट क्लास में लगबग 15 मिनट इसको डिसकस कर लेंगे और उसके बाद 190 से स्टार्ट करके 260 तक के सारे सेक्शनों को मैं आपको कवर करा दूँगा क्लियर चलिए यह फटाफट से यहां पर क्या पूछा है यहां पर आपसे पूछा था कोस्टन के एयरक्राफ्ट के उपर किसी भी इंडियन रेजिस्टर एयरक्राफ्ट के उपर बिटे सिटीजन ने अगर हमला किया है तो उसको CRPC के सेक्शन 188 के तहत क्या किया जाएगा उसका प्रोसीजर चलाया जाएगा ट्राइल चलाया जाएगा तो A is the correct answer of this question ठीक आज हमें discussion करना है section 190 से आगे वाले sections का मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि आज का जो important session होने वाला है उसमें हम discussion करेंगे section 190 से start करते हुए पहुचने वाले हैं कहां तक हम आज जो है इसको 260-265 तक complete कर देंगे अगर हम बात करते हैं किसकी अगर हम बात करें अपने इस पूरे subject की तो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो हमारा ये subject है CRPC इसके दो सबसे ज्यादा important part हैं और वो दोनों part कौन से हैं वो दोनों part हैं हमारे जो है क्या हमारे दोनों part हैं सबसे पहले 41 से लेकर के हमारा 60 तक का सबसे important area जहां पर arrest के provision हमने पढ़े थे और उसके बाद में हमने देखा कि जो हमारा 154 से लेकर 175 तक के सबसे important section है वो हमने पढ़ा और इनको at least मैंने 3 classes मतलब 3 घंटे में बस इतने सारे चीज़ों को पढ़ाया है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं पूरी तरीके से कि अब हमारा जो CRPC की यह classes हैं इसमें हमें बहुत सी चीज़ें जो है आज करनी हैं और इसमें करने के लिए आपको जो है बहुत सी चीज़ें करने के लिए अगर आपने वो तीनों lecture नहीं देखे हैं तो आपको यह lecture समझ में नहीं आने वाले clear तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है आपको मेरे साथ connect रहना है और हम CRPC की इस जो है पूरी class को करने वाले हैं ठीक आज हम जो है connect करने वाले हैं कहां से section number हमने कल तक कर लिया था 175 तक और आज हम इसका detailed discussion आगे बढ़ाएंगे section number जो है कहां पर हम जो है section number 176 से start करेंगे और total हमको 260 तक करना है JLO की free classes में आपका मेरी तरफ से स्वागत है let's start with the class 173 की धारा 190 के तहट अपराद का संग्यान किसके द्वारा लिया जा सकता है judicial magistrate, session judge, high court या फिर district magistrate नियाएक magistrate, सस्त्र नियाले उच्च नियाले या फिर जिला magistrate के द्वारा ये जो है क्या आपका cognigence लिया जा सकता है बात किसकी हो रही है बात हो रही है हमारे 100 190 की, clear किसकी बात हो रही है हमारे 190 की बात हो रही है 176 के respect में बिल्कुल 176 आपको पढ़ाया जाएगा बट आज की class में नहीं 15 मिनट का जो time था 176 को पढ़ाने का वो board ने ले लिया है 190 से आगे continue किये कल मैं 6 बजे सार्प आपका सेशन स्टार्ट कर दूँगा 176 को हम कल के सेशन में डील करेंगे clear, चलो, फटाफ़ट से बताओ कि क्या गह रहा है, यहाँ पर आपसे जो question था इसका सही answer करिएगा कि 190 के according कौन सा magistrate empowered है कि वो जो है cognigence ले सकता है या संग्यान ले सकता है तो वो होते हैं हमारे judicial magistrate साब जो के section 190 clause 1 sub clause ABC के according किसी भी व्यक्ति की complaint पर क्या कर सकते है complaint पर CPI ठीक है और information पर cognigence ले सकते हैं तो जब हम 190 की बात करते हैं तो judicial magistrate का नाम सबसे पहले सामने आता है 190 बहुती important provision है और 3 तरीके के क्या यहाँ पर 3 तरीके की बाते हमको बताई गई है ठीक तो वो कौन-कौन सी 3 बाते हैं सबसे पहले उसको discuss करते हैं अगर मैं आप से बात करूं section 190 clause 1 sub clause A, B और C ठीक तो यहाँ पर 3 concept आपको देखने को मिलते हैं ठीक तीनों क्या है एक है C, दूसरा है P और तीसरा है I ठीक तो यहाँ पर सबसे पहले अगर किसी भी complaint की FIR register नहीं की गई है पुलिस के द्वारा तो उसके पास अधिकार है कि वो जो है directly किसके पास जा सकता है magistrate के पास जा सकता है और यह magistrate के पास जाकर अपनी सूशना प्राप्त कराएगा तीन माध्यम से पहली होती है complaint दूसरी होती है क्या पुलिस रिपोर्ट के थुरू और तीसरा होता है कोई भी information अगर judicial magistrate को प्राप्त होई है जहाँ पर उसको ऐसा लगता है कोई भी दुरगटना घटे तोई है किसी भी व्यक्ति के खिलाफ जो है क्या कारवाई शुरू करनी चाहिए और उस व्यक्ति जिसके अगेंस्ट में क्राइम हुआ है वो उसकी information judicial magistrate को प्राप्त हो गई है तो इस cases में क्या होगा इस case में judicial magistrate के पास अधिकार होता है कि वो अपनी तरफ से क्या कर सके है judicial magistrate हमेशा क्या करते है judicial magistrate हमेशा जो है inquiry करते है क्या करते है inquiry करते है ठीक या तो यह खुद से उस जो है event की या फिर जो भी चीज होगी जो भी information या फिर complaint उनके पास आई है CPI के concept को follow करके तो 19 sub clause 1 19 clause 1 190 clause 1 sub clause ABC के according magistrate खुद से inquiry कर सकता है या फिर किसी भी police officer को ये आदेश कर सकता है कि वो जो है क्या करेगा उस matter की investigation स्टार्ट कर दे और ये आदेश के section में दिया जाता है मैंने बहुती detail में आपको पढ़ाया था 156 clause 3 ठीक तो यहाँ पर judicial magistrate जो है क्या करेंगे police officers को ये power देंगे कि आप जो है इस case की investigation करिए और उसके बाद ये सारी चीज़ें यहाँ पर करना क्या पढ़ेगा ये सारी चीज़ों को जो है investigation police officer को करना mandatory हो जाएगा ठीक तो यहाँ पर खुद से भी judicial magistrate कर लें inquiry या फिर investigation को order कर सकते हैं तो option number a is the correct answer of this question is it clear क्या इतनी चीज़ सारे लोगों को समझ में आई 190 का basic procedure क्या है 190 को मैंने 156 के साथ भी आपको कई बार classes में discuss किया है क्या इतनी चारी चीज़ें आपको समझ में आई है या नहीं आई है जल्दी से बताईए फिर मैं next question पर चलूँगा यस आ गया 190 का मूलता सिद्धानत यही है कि अगर complainant या फिर किसी भी व्यक्ति को कोई भी समस्या आ रही है तो वो जो है क्या करेगा वो जो है directly judicial magistrate को approach कर सकता है सबसे पहले कोई भी घटना घटेत होती है हम जो है भागते भागते पुलिस स्टेशन जाते है अगर हमारा कॉगनी जेवल ओफेंस है तो 154 में F.I.R होगी non-cognी जेवल ओफेंस है तो 155 में होगी कॉगनी जेवल में अधिकार है पुलिस को कि वो directly किसी भी व्यक्ति के against में investigation सुरू कर सकती है doubt the permission of magistrate और magistrate की permission के बिना ही 154 के proceeding स्टार्ट हो जाएगी लेकिन 155 में अगर F.I.R दर जो है non-cognizable cases में तो magistrate से permission लेनी होगी और उसके बाद ही किसी भी व्यक्ति के खिलाब जो है F.I.R के वो मतलब investigation पुलिस स्टार्ट कर पाएगी इसके बाद में अगर पुलिस आपकी नहीं सुन रही है तो इस cases में आपके पास पहला अधिकार होगा कि आप उस जिले में superintendent of police SP को reach out कर सकते हैं और उनको अपनी ये चीजें जो है लिकेत तोर पर दे सकते हैं जहां पर वो खुद से किसी दूसरे officer को appoint करके या जिस officer ने आपकी FIR को लेने से मना कर दिया था उस FIR को जो है क्या उस person को बोलकर आपकी FIR को पूरी तरीके से क्या कराएंगे register कराएंगे और investigation स्टार्ट करा देंगे जब ये सारा ही mechanism फेल हो जाएगा तब आपके पास अधिकार है कि आप क्या कर सकते हो आप judicial magistrate को जाके reach कर सकते हो और 190 के according अपनी दरख्वास complaint form में या फिर अगर उनके पास information पहुची है तो information के form में judicial magistrate खुद से matter की inquiry कर सकते हैं किसी भी अब अपने subordinate को क्या कर सकते हैं subordinate को दे सकते हैं कि आप इसकी inquiry करके मेरे पास report submit कीजिए और या फिर वो police officer को ही recommend कर देंगे कि investigation start कर दी जाए ठीक तो ये जो है क्या है prime motive है section 190 का जहां पर police अगर functioning अच्छे से नहीं करेगी तो आप judicial magistrate के पास reach out कर जाएंगे अपनी समस्या को लेकर clear तो option A is the correct answer of this question moving ahead अब आते हैं हम जो है next question पर next question है X is charged from promoting the enmity between two groups on the ground of language whose previous sanction is required before a court taking the cognizance of this offense under CRPC X एक X पर भासा के आदार पर दो समुओं के बीच दुस्मनी को बढ़ावा देने का आरोप लगाया गया CRPC के तैद इस अपरात का संग्यान लेने के पहले अदालत किसके पूर मंजूरी की आवस्चक्ता होगी district magistrate, high court, central government और state government, none of the above जिला magistrate, उस्चनियाले, केंद्र सरकार या राज सरकार, उपरुक्त मैंसे कोई नहीं अभी समझाता हूँ, पहले इस question का जवाब दीजे 190 को हम पूरा detail में discuss करेंगे clear, तो यहां पर आपको क्या कह रहा है, यहां पर आपसे पूछ रहा है कि अगर कोई भी व्यक्ति, दो गुरुपों में लडाई करवा रहा है, जगडा करवा रहा है, दो गुरुपों को उकसा रहा है और उसके against में क्या करना है अगर कोई भी CRPC के according जो है क्या करना चाहिए, हमको action लेना है तो इस case में हमें किसकी permission लेनी होती है, ठीक तो वो जो ब्यक्ति होगा, उसकी ऐसे चीजों के लिए हमें जो है क्या करना होगा अगर expect किसी भी CRPC के सामने या फिर किसी भी court में ले जाकर procedure को start करना है तो हमको state government और central government की permission लेनी होगी that is the option C is the correct answer of this question, clear तो यहाँ पर option C जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है, moving ahead next question which court may take cognigence of offense under section 190 of CRPC कौन सी अदालत अपराधिक प्रक्रिया सहेता धारा 190 के तैत अपरादों का संग्यान ले सकती है any court, any magistrate of first class, any magistrate of second class especially empowered in this behalf और option D both B and C is the correct कोई भी नियाएक magistrate या फिर कोई भी नियाल है, दूसरा प्रतम स्रेडी का कोई भी magistrate, तीसरा इस संबंद में विशेष रूप से ससकते दूतियस रेडी का magistrate या फिर D option is B and C both ठीक, अब यहाँ पर किस से बारे में पूछ रहा है section 190 के respect में आप से पूछ रहा है कि कोगनी जैंस किस magistrate के द्वारा 190 में लिया जा सकता है clear, तो बताइए फटा-फट से कौन सा magistrate empowered है, कि वो किसी भी अपराद की information पर या complaint पर संग्यान ले सकता है तो अगर 190 की बात करें तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि any judicial magistrate ठीक, तो इसमें first class या फिर हमारा second class magistrate जिसको कि especially 190 में power दी गई है कि वो किसी भी चीज़ का संग्यान cognizance ले सकता है तो ये दोनों ही magistrate क्या करेंगे ये दोनों ही magistrate पूरी तरीके से जो है क्या संग्यान ले सकते हैं 190 के तहट, option D जो है क्या हो जाएगा, option D is the correct answer of this question, बहुत ही बहतरी सभी ने बिल्कुल सही जबाब दिया है समझा रही है क्लास 15 मिनट वेस्ट हो गए, उसके लिए मेरी गलती नहीं है बोड की गलती है, ठीक, तो थोड़ा सा गुस्ता इस पर भी उतार लेना, और दूसरी बात, 176 उस 15 मिनट में समझाना था, लेकिन आज की क्लास कंप्लीट नहीं उपाती, तो कल की क्लास 176 के डिटेल एक्स्पेनिशन के साथ सुरू करेंगे, क्लियर, उससे पहले के सारे 175 तक के सेक्षन को बहुत ही डिटेल में समझाया है, तो उन प्रोसीजर्स को समझ लीजेगा, 114 से लेकर 175 most important है, 176 भी important है, जिसको हम कल की क्लास में discuss करेंगे, आया समझ में इतना, हाँ, ना, कुछ जवाब नहीं देना है, येस, नो, आ गया सर, चलो, next question पर चलते हैं, अब 190 को एक बार read कर लीजे, 190 बात करता है, cognigence of offenses by the magistrate, magistrate ओ, द्वारा अपरादों का संग्यान, ठीक, याद रखना heading से JLO में question, directly ऐसा ही, लड़ू की तरह चुपका हुआ मिलेगा, direct ऐसा ही, same कि ये question, cognigence of the offense by the magistrate is given, under which section of criminal procedure code, 1973, अब हम पढ़ते हैं, इसका sub clause 1, ठीक तो clause 1 क्या कह रहा है, subject to the provision of this chapter, अब देखिए, ये जो हमारा section है, वो किस पर applicable है, वो applicable है, subject to the provision of this chapter, मतलब, इस chapter के respect में, जितने भी provisions दिये गए हैं, उस पर जो है, धारा 190 काम करती है, ठीक, दूसरी बात, any magistrate of first class, word क्या use हुआ है, याद करते जाएगा, संग का संग, देखो, यहाँ पर, इस chapter के respect में बात हो रही है, first question यहीं से बनता है, ठीक, कि यह जो हमारा section 90 है, वो कहां कहां पर, 190 कहां कहां पर apply होता है, ठीक, तो इस अध्याए के प्रावधानों के अधीन, पहला question बन गया, ठीक, और उससे पहले question क्या बना, यह जो है, first question बना, कि कहां पर दिया गया है, कि magistrate संग्यान ले सकते हैं, ठीक, तो दूसरा question यह हो गया, अब आईए, यहाँ पर word use हुआ है, any magistrate of first class, simple भासा में लिखा गया है, कि कोई भी judicial magistrate first class, इसका मतलब, यहाँ पर क्या कह रहा है, कि प्रथम स्रेडी का कोई भी magistrate, ठीक, प्रथम स्रेडी का कोई भी magistrate दूसरा, and any magistrate of second class especially empowered in this behalf, under subsection 2 ठीक, क्या कह रहा है, या फिर ऐसे सारे magistrate, जिनको कि subsection 2 के अंदर, अभी subsection 2 नहीं पढ़ा है, पढ़ेंगे, ठीक, subsection 2 के अंदर क्या किया गया है, subsection 2 के अंदर, especially empowered किया गया है, कि वो 190 के matters पर cognizance ले सकते हैं, तभी जो है, second class का magistrate किसी भी complaint पर, और information पर, क्या कर सकता है, cognizance या संग्यान ले सकता है, उससे पहले नहीं ले सकता, अब इस line को समझने के लिए, हमको सबसे पहले, sub clause 2 को समझ रहा होगा, पहले sub clause 2 पर आ जाईए, और अपने bear act को खोल लीजे, बात कर रहा है, the chief judicial magistrate may empower any magistrate of second class to take the cognizance under subsection 1 of such offense as are with his competency to inquiry into or try, ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर बताया गया है, कि अगर chief judicial magistrate चाहे तो कौन चाहे, c.j.m. अब आपको hierarchy तो courts की पता है, hierarchy की अगर लिखी जाए, तो कैसे लिखी जाती है, judicial magistrate second class, judicial magistrate first class, उसके बाद chief judicial magistrate, उसके बाद assistant assistant session judge, और उसके assistant session judge, और इसके ऊपर आते हैं हमारे session judge, session judge के साथ मैं additional session judge, ठीक, यह चीज़ मैंने आपको समझाई थी, पूरा डाइग्राम बना के समझा रखा है कि किसकी कितनी power है, वो चीज़ याद है ना आपको, तो सबसे पहले अगर मैं judicial magistrate second class की बात करूँ, तो इसके पास क्या power है, इसके पास power है कि यह एक साल तक की punishment दे सकता है, और पांच हजार रुपे तक का fine लगा सकता है, ठीक, और दूसरा क्या है, दूसरा judicial magistrate first class यह आपको क्या करेगा, यह आपको तीन साल तक की सजा देगा, और दस हजार रुपे तक का fine लगाएगा, cjm आपको साथ साल तक की सजा देंगे, और आपकर any amount of fine को लगा सकते हैं, उसके उपर हमारे assistant session judge होते हैं, जो हमारे session judge के नीचे रहकर ही काम करते हैं, तो इन के पास अधिकार है, कि यह 10 साल तक की punishment को सुना सकते हैं, और any amount of fine दे सकते हैं, उसके उपर आते हैं हमारे additional और जो है क्या, session judge, इन के पास अधिकार होता है, कि यह क्या कर सकते हैं, any punishment दे सकते हैं, और plus any amount of fine लगा सकते हैं, लेकिन अगर यह कोई भी death penalty देते हैं, तो death penalty का जो होगा, वो subject to high court order होगी, death penalty का confirmation जो है किस से कराना होगा, इनके द्वारा दी गई death penalty का confirmation high court करेगा, तभी किसी व्यक्ति की death penalty को execute कराया जा सकता है, that is clear, इतनी चीज़ें याद हैं आपको, यह सारे question JLO के लिए बहुत important है, repeat करने का मतलब यह है, कि most important topic पर हम discussion कर रहे हैं, जिसको मैंने दुबारा आपके लिए repeat किया है, ठीक है, अब क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि अगर chief judicial magistrate कौन सा यह वाला magistrate चाहे, तो किसी भी second class, judicial magistrate second class को यह power दे सकता है, कि अगर किसी भी area में 190 के तहत उसके पास कोई भी complaint information आ रही है, तो उसको क्या करना है, उसको पूरी तरीके से जो है, क्या वो empowered है, कि इस पर cognigence मतलब संग्यान ले सकता है ठीक, तो empower कौन कर रहा है यह वाला question important है, empower कर रहा है हमारा chief judicial magistrate मतलब, मुख्य नियायक magistrate क्या कर रहा है, यहाँ पर empowered कर रहा है, power दे रहा है किसको दुतियस रेडी के किसी भी magistrate को, जहाँ पर उपधारा एक के तहत वो जो है किसी भी मामले का संग्यान ले सकते है, या फिर उसकी जाच का आदेश दे सकते है, या खुद से उसकी inquiry कर सकते है ठीक, तो यहाँ पर तीन चीज़े अब तक आपको clear हो गई होंगी, इस clause के अंदर कि chief judicial magistrate, judicial magistrate, second class को सारी चीज़े क्या करेगा, empower करेगा, अब आजाईए first clause पर है, कि हम यहाँ पर power, यहाँ पर लिखा है, any magistrate of second class, मतलब कोई भी second class का magistrate, जिसको especially empowered किया गया है लिख लीजे कि यहीं पर, कि chief judicial magistrate के दोरा, especially empowered किया गया है, तो वो जो है क्या कर सकता है, subsection two के according, यह power, chief judicial magistrate के पास है, कि वो उसको especially empowered कर दे, may take the cognizance of any offense, उसके बाद में, वो किसी भी अपरादखा, जो है क्या कर सकता है, संग्यान ले सकता है, clear, सबसे पहला sub clause क्या कह रहा है, 190 clause 1 का पूरा समझ लिया और 190 clause 1 का जो second part है, मतलब, यहाँ से है, कि वो जो है empower करेगा, ठीक, तो इस तरीके से bear act को linkage करके, और जो है interpretate करके, अलग-अलग separate parts को अलग clause से जो है, relate करके हम पढ़ते हैं, ठीक, अब यहाँ पर पहला बताया है, upon receiving a complaint of the fact, which constitute such offense, ठीक, उन तथ्यों की सिकायत प्राप्त होने पर, जो फर्स क्लास हो, priority पहले उसको दी जाएगी, और दूसरी वरीता, अगर judicial minister second class को especially empowered किया गया है, तब ठीक, उसके बाद दूसरी बात क्या कह रहा है, upon the police report of such fact, या फिर ऐसी कोई police report आई है, जहाँ पर police ने किसी भी, मैटर में investigation करने के बाद क्या कर दिया है, closer report फाइल कर दी है, और यह कह दिया है, क्या कोई भी चीज हमें तथ नहीं लगता, जसके basis पर हम investigation करें, तो अगर police ने अपनी police report submit की और वहाँ पर यह दिखाया, कि closer report फाइल की गई है, तो वहाँ पर उसकी भी closer report के basis पर भी inquiry करा सकता है, reinvestigation का आदेश दे सकता है, तीसरा, upon information received from any person other than the police officer or upon his own knowledge that such offense has been committed, police अधिकारी के अलावा किसी अन्य व्यक्ति से प्राप्त जानकारी या अपने स्वेम के ग्यान पर ऐसा अपराद किया गया है, या पिर ऐसी कि जहाँ पर कोई भी information received हुई है, किसी भी व्यक्ति से, या उसके सामने ही ऐसे, उसके संग्यान में, उसकी knowledge में ऐसा कोई matter आया है, जहाँ पर उसको लगता है, कि इसकी investigation होनी चाहिए, या फिर इस case में कुछ ना कुछ जो है, क्या substantive matter निकलेगा, तो वो खुद से inquiry कर सकते हैं, ठीक हुई, ठीक, तो यही हमारा क्या है, section 190 है, जो student मुझसे पूछ रहा था, कि एक बार clause 2 को explain करके समझा दीजे, तो वो मैंने अब आपको समझा दिया है, अब आपका section 190 से related, कोई भी question जो है, गलत नहीं होना चाहिए, एक्जाम में, बस section 190, clause 1, 2, और जो है क्या, 3, जो sub clause, clause 1 का sub clause A, B, C है, जहां पर आपको मैं हमेशा short form बताता हूँ, कि CPI, ठीक, C का मतलब क्या होता है, complaint के basis पर judicial magistrate, cognizance ले रहे हैं, संग्यान ले रहे हैं, दूसरा, police report पर ले रहे हैं, और तीसरा, किसके information के basis पर ले रहे हैं, तो CPI का concept याड़ रखना इसमें, क्योंकि यहां पर direct question आपसे पूछ लेगा, section 190 clause 1 में, हम जो है, judicial magistrate को empower कर रहे हैं, तो वो information पर किस clause के अंदर ले लेगा, और option कैसे दिये जाएंगे, 190 clause 1 sub clause A, 190 clause 1 sub clause B, 190 clause 1 sub clause C, ठीक तो यहां से ही आपके 3 से 4 question बन जाते हैं, तो इन सारी चीजों को पूरी तरीके से, जो है क्या करना है, आपको ध्यान में रखना है, moving ahead, 190 से related कोई भी question गलत नहीं होना चाहिए, प्रोवीजन रिलेटिंग टू प्रोजी क्विशन ऑफ पवलिक सर्वेंट इस गिवन इन, option A, section 196, 197, 198, 198 A, लोग सेवकों पर मुकदमा चलाने एक से संबंदित प्राबधान दिया गया है, धारा 196 CRPC, 197, 198, 198 A, board clarity कम है, ऐसा किसी सारे students को लग रहा है, या फिर किसी एक बच्चे को लग रहा है, कि board पर clarity कम है, बताइए, board clear कम दिख रहा है, एक बच्चे को या सारे बच्चों को दिख रहा है, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, इतने सारे लोग live बैठे हुए है, फटाफट से जब तक सारे बच्चों के आंसर नहीं आएंगे, तब तक मैं अगला question नहीं कराऊंगा, ठीक, clear है board, जिसको clear नहीं दिख रहा है, वो अपने वीडियो की quality को बढ़ा ले, सारी चीज़े मेरी तरफ से clear होती है, 4K camera से मैं आपकी classes ले रहा हूँ, तो मेरी तरफ से, सारी चीज़े clear है, 190 समझ में आ गया, सारे दोस्तों को 190 समझ में आ गया, 190 आपने समझ लिया, देखो, यहाँ पर कह रहा है, कि अगर किसी भी किसको public servant को prosecute करना है, तो उसका जो procedure है, वो कहाँ पर है, section 197 में है, 197 CRPC बात करता है, कि किसी भी prosecute कर रहे है, किसको judges को, या फिर public servant को, तो क्या करना होगा, हमको जो है, permission लेनी होगी, state government की, और central government की, और उसके बाद, जो है, क्या कर सकते हैं, हम 197 sections के procedures को, follow करके ही, उनको prosecute कर सकते हैं, तो option B, is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर, section 197 of CRPC, provides as prosecution, from the prosecution, to which of the following, private individual, employees of a public undertaking, judges, या फिर none of the above, CRPC की धारा, 197 के तैत, निमलिखित में से, किस अभ्योजन से, सुरक्षा प्रदान की गई है, ठीक, निजी व्यक्ति से, सार्वजनिक छेत्र के, उपग्रम कर्मचारी, या फिर नियाइदीस, या फिर उपरुक्त मैं से, कोई नहीं, जल्दी से बताएं, 197 के according, जो है, किसका protection, यहाँ पर हमने किया है, हमने यहाँ पर, दो लोगों को protect किया है, जितने भी public servant है, ठीक, public servant की definition, कहां से लिजाती है, public servant की definition, हमेशा section 21, Indian penal code में, जितने भी लोगों को, public servant बताया गया है, वहां से हम इसका reference, लेते हैं, क्योंकि CRPC में, आपको public servant की definition, नहीं दी गई है, कि कौन-कौन लोग, हमारे public servant की definition में, आएंगे, और हमने यहाँ पर, judges को protection दी है, तो 197 में, अगर judges के उपर, या फिर किसी भी public servant, जो के हमारे Indian penal code के, section 21 में, define किये गए हैं, उनके उपर, अगर कोई भी मुकदमा चलाना है, उनको prosecute करना है, किसी भी case के trial में बुलाना है, तो सबसे पहले, आपको 197 के according, permission लेनी होगी, respective authorities से, that is central or the state governments, ठीक, तब जो है, आप उनके उपर, कोई भी मुकदमा चला सकते हैं, और यह क्या है, यह section जो है, हमारा safeguard है, क्या है, safeguard provisions हैं, किसके लिए, judges के लिए, और section 21 of IPC के, सारे उनके लिए, ठीक, तो option C, जो है, इसका बिल्कुल सही जबाब है, next question, which section of the criminal courts, provides for prosecution of offense, against the marriage, marriage के against में, हमारा कौन सा section, बात करता है, 196, 197, 198, none of the above, दंड प्रक्रिया सहे, ताकि कौन सी धारा, विवा के विरुद अपरादों के लिए, अभियोजन का प्राभधान करती है, 196, 197, 198, उपरुक्त में से, कोई नहीं, देखो, 197, 198, और 198A, ये तीनों ही section आपके, बस इसकी heading, बहुत ज़्यादा important है बच्चा, जहां heading से आपको, क्या पूछा जा सकता है, heading से, आप से सवाल पूछा जा सकता है, इसके respect में, आपको, कोई भी, दूसरा अंदर से सवाल नहीं पूछा जाएगा, 197 से जो सवाल बनता था, 197 से, जतने question बनते थे, वो मैंने आपको बता दिये हैं, एक बार, इनकी heading देख लीजेगा, और इनको याद रखिएगा, क्योंकि JLO में direct जो है, यहीं से सवाल चिपका हुआ, मिल सकता है, clear, मज़ा आ रहा है, class में कि नहीं, 190 समझाना, आज की class का main motive था, वो मैंने आपको समझा दिया है, अब हम आगे जो है, इसके sections को continue कर रहे हैं, इसके बाद 200 के बाद complaint का procedure शुरू होगा, और 204 तक issue of process तक, बहुती ज़्यादा detail में आपको मेरे साथ पढ़ना है, मज़ा आ रहा है, और यार 167 को मैंने बहुत अच्छे से explain किया, कल की class में देखना मत भूलना, वनना आपको आगे समझ में आएगा नहीं, सर आपकी सारी classes offline ली है, आज live आने का मुखा में, अच्छा, सेखर जी कह रहे हैं, आपकी सारी classes मैंने recorded form में देखी हैं, offline अमारी classes नहीं होती, तो आज वो पहली बार live classes में आए हैं, अब फटाफट से thumbs up कर दो, अगर मज़ा आ रहा हो तो class में, फिर हम जो है आगले question को continue करते हैं, ठीक, 198 section is the, 198 section of CRPC is talking about, the crime against the prosecution of offense against the marriage, ठीक, तो option number, option number C, जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है, clear, चलो, फटाफट से session को like करो यार जल्दी से, कर दो फटाफट से like, अभी 100 नहीं हुए हैं, 100 like तक आज इस session को पहुचाना ही होगा, कल आपने मेरे को 90 likes दिये थे, that is very wrong, ठीक, तो 198 किसके बारे में बात करता है, prosecution of offense against the marriage के बारे में, बात करता है, clear, चलो, आगे चलते हैं, next question पर, as per section, under section 198 of criminal procedure code, the court can take the cognizance of any offense, laid down under section 497 and 498 of the Indian penal court, on the complaint of, option A, husband of the woman, friend, father of the woman, mother of the woman, any of these, अपरादिक, प्रक्रिया सहेता, धरा 198 के तहत, नियाले, निमलिखित में से, सिकायत पर, भारतिय डन सहेता की धारा, 497, 498 के तहत, निर्धारित किसी भी, अपराद का संग्यान ले सकता है, महला के पती की complaint पर, महला के, पिता की complaint पर, महला की मा की complaint पर, या फिर इन में से, कोई नहीं, बताएं फटाफट, आप लोग इतना live जुड़ते हो, अभी 70% watching है, तो इस वये से, energy बढ़ती जाती है, जितनी ज़्यादा watching आती है, उतना class लेने में, ज़्यादा मजा आता है, और उतनी ही, जो है, energy level बढ़ती रहती है, ठीक तो अगर हम बात करें, कि अगर 198 के according, किसी भी व्यक्ती के against में, क्या किया जाना है, किसी भी व्यक्ती के against में, CRPC की procedure को follow करके, कोई भी criminal trial start किया जाना है, तो उसकी application, जो है, husband of the woman के द्वारा, लगाई जानी चाहिए, तब ही जो है, judicial magistrate, as per section 198 के according, इसका संग्यान ले सकते हैं, तो option A क्या हो जाएगा, option A is the correct answer of this question, according to section 198 sub clause 2, court will not take cognizance of the offense, पनिसेविल under section 497-498, where the victim is the husband of the Indian penal court, unless the husband makes the complaint, अब देखो, यहाँ पर दो question और पूछ लिये जाएंगे, आपसे jail में, कि अगर कोई भी situation ऐसी है, जहाँ पर किसी भी मेहला ने क्या किया है, किसी भी मेहला ने 498 का अपराद किया है, तो उस case में जो है, उसके मेहला के पती के द्वारा application नहीं लगाई गई है, तो court के पास, स्यू मोटो कॉगनिजेंस लेने की छमता है या नहीं, तो इस case में direct किया गया है, किसमें हमारे 198 सब क्लॉस 2 में, कि धारा 192 के अनुसार, अदालत IPC की धारा 497 या धारा 498, जाच पीड़त पती है, के तहत दंडी अपरादों के तब तक संग्यान नहीं लेगी, जब तक की पती सिकायत ना करे, तो इसका मतलब अगर husband complaint नहीं कर रहा है, और उसकी wife 497, 498 Indian Penal Code का क्या कर रही है, offense commit करती जा रही है, तब भी जो है उस महला के against में, court जो है कभी भी cognigence संग्यान नहीं लेगी, लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात ये है, कि court संग्यान ले सकती है, कभी संग्यान ले सकती है, जब वो क्या कहते हैं, उसका husband आकर complaint कर देगा उस महला के खिलाब, ठीक तो अपनी पतनी के खिलाब जब तक पती शिकायत नहीं करेगा, तब तक यह जो है 198 की कारवाई उसके against में नहीं की जा सकती, option number A जो है इसका बिलकुल सही जवाब है, moving ahead अब देखो अब आ गया हमारा complaint का procedure, ठीक अंडर section 200 of CRPC recording of pre-summing evidence may be dispense with धाया 200 CRPC के तहत, summons के पूर्व साक्ष की recording से छूट दी जा सकती है, यद option A, सिकायत करता के सपतपत पर समर्तित है, सिकायत एक लोग सेवक द्वारा लिखेत रूप में की गई है, magistrate को लगता है कि न्याले के उद्दिस के लिए सम्मन पूर्व साक्ष की आवस्सकता होती है, उपरुक्त मैं से कोई नहीं ठीक, the complaint is supported by an affidavit of the complainant, the complaint is made in writing by a public servant, the magistrate feels that the end of justice is required pre-summing evidence to dispense with option D, none of the above is the correct answer, बताएं फटाफट, क्या इसका सही जवाब है, most important question, ठीक, यहाँ पर आपसे CRPC section 200 का part start हो रहा है, और यह सबसे ज़्यादा ही important है आपके जो है exam के लिए, 200 से लेकर कहां तक 204 तक, सीधे सीधे हमको सारी चीज़े cover करनी है, क्योंकि यहाँ से JLO के perspective से बहुत सारे question आपके बन जाएंगे, तो आपको याद क्या रखना है, याद यह रखना है कि आपको 200 से लेकर, जैसे 154 से लेकर 176 तक कोई भी चीज़ अमने नहीं छोड़ी, सिर्फ एक section छोड़ दिया है 176, और इसी जो है क्या, इस total हमारे by sections को कराने के लिए, मैंने आपकी CRPC की लगबग 3 से लेकर 4 घंटे class ली है, इन 4 classes को most important तरीके से देखना है, प्लस 41 से लेकर 60 वाले जब question कराई थे, वो classes से भी बहुत ज़्यादा question देखने को मिलते हैं, clear, तो यहाँ पर इस question का जो सही answer है, वो है option number D, ठीक, none of the above is the correct answer of this question, इस में से कोई भी answer जो है सही नहीं है, clear, moving ahead, यहाँ पर क्या कह रहा है, a magistrate taking an offense on complaint shall examine upon oath, complainant and the witness present, if any and the substance of such examination shall be reduced to writing and shall be signed by a complainant and the witnesses, and also by the magistrate, ठीक, तो यहाँ तक समझे पहले क्या कह रहा है, सिकायत करता की जाच, सिकायत करता पर किसी भी अपरात का संग्यान लेने वाले magistrate, सपत पर सिकायत करता और मौजूद गवाओं, यद कोई हो की जाच करेगा, और ऐसी परिक्षा का सार लिखित रूप में लिया जाएगा, और सिकायत करता और गवा उस magistrate द्वारा हस्ताक्षर कराए जाएंगे, ठीक, मतलब यहाँ पर क्या गह रहा है, examination of complainant की बात हो रही है, कि जब examination किया जाएगा, किसी भी ऐसे व्यक्ति का, जिसने complainant की है magistrate को, तो वहाँ पर जितने भी complainant होंगे, उस issue से related, या जितने भी witnesses होंगे, वहाँ पर जो है, क्या judicial magistrate वो सारी जो है, सम्मन्स को मतलब ओत पर कराएगा, और उसको reduce into writing करके, उनके signature भी कराएगा, ठीक, अब इसका एक proviso बनाया गया है, provided that, when the complaint is made in writing, the magistrate need not to be exam the complaint and the witness, ठीक, यहाँ पर essay complaint, जहाँ पर writing में complaint की गई है, तो उस समय magistrate को क्या करना है, magistrate को पूरी तरीके से, जो है, क्या पूरी तरीके से, इन सारी चीजों को करने की जरूत नहीं है, कौन-कौन सी ये सारी चीजे हैं, एक बार इसको clear नहीं दिख रहा हो सकता है, ये clear नहीं दिख रहा हो, क्योंकि ये content बहुत ज़्यादा है, और मैंने एक ही page में paste कर दिया है, ठीक है, bare act खोल दो, वहाँ पर as it is, वहीं से लाया हूँ section 200 को, bare act में as it is लिखा हुआ है, line by line परते जाओ, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अभी 2 मिनिट में सारी चीज़े, 200 से related complete हो जाएंगी, bare act तो लेकर बैठा करो, class में at least कहां से question बना के लाए हैं, sir कहां से हमको इसके findings दूडनी है, जो भी important चीज़ बताता हूँ, तो 3-4-4 घंटे में revision कर सको, और पूरी जो है क्या अपने subjects को, जो 5-6 subject आएंगे जेलो में, उनको सारी चीज़े clear कर सको, bare act पानी की bottle और pen लेकर बैठा करो, और pen अगर 2-3 तरीके के हैं, लाल है और हमारा नीला है, और हरा है और काला है, चार तरीके के हैं, उसके साथ highlighter है, तो the best है, और इसी तरीके से bare act पढ़ा जाता है, किसी दिन अपना bare act लाकर दिखाऊंगा, कि कैसे bare act को पढ़ते हैं, और कैसे हम हर एक छोटे-छोटे words को, कि कॉमा के बाद में क्या लिखा हुआ है, और कैसे किसको connect करना है, first sentence को कैसे जाकर, हम जो है दूसरे clause से connect करेंगे, या second last pair को first section के, हम जो है तीसरे clause से कैसे connect करेंगे, ये सारे जो है क्या linkage हमको बनाने पड़ते हैं, तब हम किसी भी subject को पूरी तरीके से ready कर पाते हैं, clear, तो bear act के साथ साथ ये सारी चीज़े लेकर बैठनी ही बैठनी है daily basis पर, ठीक, आब यहाँ पर कह रहा है, कि किन किन में जब writing में कोई भी चीज़ दी गई है, तब जो है उसको क्या, उसको sign कराने की और उसको जो है, ओत पर लेनी की requirement नहीं होगी, judicial magistrate के द्वारा, तो ये एक list बताई गई है, सबसे पहले, if a public servant acting और purporting to act in the discharge of official duties, और a court has made the complaint, ठीक, जब कोई भी public servant अपनी duty पर है, और duty करते हुए, वो अपने public function को discharge कर रहा है, उसी तरीके से, क्या उस time पर अगर उसने कोई भी written application दी है, तो वहाँ पर हम जो है, उसका जो क्या होगा, जो वो हमारे magistrate साब होंगे, उसको जो है, ओथ पर examination करने की requirement नहीं होगी, ठीक, यद कोई लोग सेवक अपने अधिकार करतवियों का निर्वाहन करने में कार्र कर रहा है, या कार करने के इरादा रखता है, तो या अदालत ने सिकायत की है, तब उसने जो है सिकायत की है, दूसरे पर आ जाईए, the magistrate make over the case for inquiry or trial to another magistrate under section 192 CRPC, ठीक, जहाँ पर एक magistrate के पास complaint receive हुई थी, और complaint receive होने के बाद, एक magistrate ने अपने case को make over कर दिया है, जो statement ले लिए है, complaint के विटनेस इसके, दूसरे court को same procedure follow करने की requirement नहीं होगी, provided that, अब इसका proviso पढ़िये, provided further, that if the magistrate make over the case to another magistrate under section 192, after examining the complaint and the witness, the latter magistrate need not re-examine them, मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो मैंने बात आपको समझाई, कि अगर पहले magistrate के पास make case आया था, उसने क्या किया, उसने पूरी तरीके से, जो है क्या किया, पूरी तरीके से अपने जो भी complainant थे, या फिर complainant के witnesses थे, उनको examine कर लिया, राइटिंग में reduce कर लिया, और signature भी करा लिये, अब क्या हुआ, case को make over करना पड़ गया, make over मतलब case को, मतलब दूसरे magistrate को, जिसका jurisdiction था, वहाँ पर पहुचाना पड़ गया, तो make over के बाद, अगर पहले magistrate के दोरा, ये सारी चीज़े की जा चुकी है, तो दूसरे magistrate को, दुबारा से ये process फॉलो करने की requirement नहीं होती है, ठीक, तो ये है हमारा section number 200, इसकी definition से भी GLO में आपको question पूछने को, देखने को मिलेगा, clear, तो definition से भी question देखने को मिलेगा, और आपको examination of complaint का, यही क्या है, यही सबसे important section है, section number 200, clear, clear, इतनी चीज़ समझ में आई, चलो, आगे चलते हैं, next question पर, if it appears to the magistrate, that the offense complaint, or is tribal exclusive by the court of session, he, under section 202 CRPC, postponing the issue of process against the accused, ठीक, यह दिखने को यह प्रतीत होता है, कि जिस अपरात की सिकायत की गई है, वै वै विसे इस रूप से, सस्त्र नियाले द्वारा विचारनी है, तो वै CRPC की धारा 202 के तहत, जो है, आरोपियों के विरुद्द कारवाई के मुक्ते को, इस्तरित कर सकता है, ठीक है, postpone कर सकता है, option A, shall commit the case to the court of session, may direct an investigation to made by the police officer, shall call upon the complaint, to produce all witnesses, and the examination, them on oath, shall return to the complaint and present before the court of session, बताईए, इसका सही answer, आप लोगों के according क्या होना चाहिए, जल्दी से answer करो यार, जल्दी जल्दी, फटाफट से answer करिए, C होगा, हिंदी वालों को दिख रहा होगा, आप clear देख सकते हैं, और आप इसका answer कर सकते हैं, अगर situation ऐसी है, जहाँ पर किसी भी judicial magistrate के सामने, कोई भी मुकदमा रखा गया है, और उसको ऐसा लगता है, कि ये जो है matter किसके द्वारा, हमारे court of session के द्वारा, मतलब session judge के द्वारा trial, इसका चलाया जाना चाहिए, तो ऐसे matters में उसको क्या करना होगा, उसको जो है, हमारे सारे जो है, किसको shall call upon the complainant, to produce all his witness, and the examine on oath, ठीक, वो जो है, उनको बुला सकता है, और उसके बाद में, examine करने के बाद, session code को transfer कर दे, या फिर जो है, first sentence में ही, session code को transfer कर सकता है, clear, तो ये जो है क्या, ये बहुती important question है, option C is the correct answer of this question, moving ahead, next question पर आते हैं, बिल्कुल सही, सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, ठीक, next question पर, direction to the police by magistrate, to investigate under section 202 CRPC, magistrate दोरा, police को CRPC की धारा 202 के तहत, जाज का निर्देश, option A, can given without the examination of complaint, can be given even if the offense complained of, is traveled by the court of session, ठीक, तो सिकायत करता की जाच, बिना किये दिया जा सकता है, सिकायत करता को सपत दिलाए बिना दिया जा सकता है, सपत पर सिकायत करता की जाच से पहले या बाद में दिया जा सकता है, तब भी दिया जा सकता है, जब सिकायत करता अपराद सस्त नियाले द्वारा विचारनी हो, ठीक, किसकी बात कर रहा है, 202 की बात कर रहा है, direction of the police via magistrate to investigate under section 202 of CRPC, clear, तो यहाँ पर आपसे दो चीजे बहुत ज़्यादा importantly पूछी जा रहे हैं, तो इसका जो सही answer है, वो है option number B, cannot be given without the examination of the complaint on oath, जब तक सिकायत करता को पूरी तरीके से, oath पर जो है, क्या examine नहीं कर लिया है, clear, moving ahead, next question पर आए, under which one of the following section of CRPC, magistrate shall dismiss the complaint, dismissal of complaint हमारे किस section में दी गई है, CRPC के 202, 201, 203 या फिर none of the, अब अब चार आपको बताए गए है, dismissal of सिकायत को, जो है, क्या magistrate के दुआरा खारिज कर, किया जाना, किस section के तहत हमको बताया गया है, that is section 203 of criminal procedure code, 1973, option C is the correct answer, read कर लेते हैं, 203 तक, ठीक, और इसके बाद मैं class को आपके लिए wind up करूँगा, क्योंकि 204 से लिकर हम आगे continue करेंगे, class आज खतम करने का time हो गया है, ठ reject the complaint, made by the complainant in every situation, and he must be briefly recorded his reason for doing so, this will aid in deciding whether the magistrate apply his mind to the facts and available or used his discretion appropriately or not, यहाँ पर कह रहा है, 203 magistrate को, हर इस्तिती में सिकायत करता द्वारा की गई, सिकायत को अस्विकार करने का अधिकार देती है, मतलब, यहाँ पर क्या बताया, कि यह magistrate की power है, कि वो चाहे तो, किसी भी complaint को dismiss कर सकता है, लेकिन अगर वो dismiss करना चारा है, तो as per section 203, ठीक, 203 के according उसको क्या करना होगा, कि वो किस ground पर उस complaint को क्या कर रहा है, reject कर रहा है, या dismiss कर रहा है, उसके regions उसको writing में record करने होंगे, जिससे के यह पता लगाया जा सके, कि judicial magistrate ने उस matter को बहुत ही अच endings नहीं निकली, इस वजए से उसने इन ground को देखते हुए, इस complaint को dismiss किया है, जिससे के party जब उपर वाले quote में appeal लेकर जाती है, तो उसके पास जो भी हमारे उपर के magistrate होंगे, उन सारे magistrates को पूरी तरीके से grounds पता चले है, कि नीचे वाले quote ने क्यूं इसका dismissal किया था, clear, त इससे यह तै करने में सायता मिलेगी, कि magistrate ने उपलब तत्यों पर अपना दिमाग लगाया है, मतलब, magistrate ने यहां पर क्या किया है, magistrate ने अपना judicial mind apply किया है, और उसके बाद उसको complaint में कुछ नहीं मिला, उसके ground लिखने के बाद में उसने उसको dismissal किया है, that is the main important point, which are incorporated in 203 of CRPC, जहां पर judicial magistrate के उपर obligation लगाई गई है, या अपने विवे का उचित उपयोग किया, या नहीं, ठीक, यह पता करने के लिए हम जो है, इसको reason को जो है, directly लिखवाते हैं, magistrate से, जब complaint की dismissal की जाती है, तो, ठीक, तो option C, जो है, इसका बिलकुल सही जवाब है, और CRPC के lecture number 11 में, आज हम लगबग, लगबग 300 section तक detailed discussion करके, इन सारी चीजों को complete करेंगे, जब हम बात करते हैं, हमारे 205 से लेकर, आगे के sections की, तो हमें देखने को मिलता है, कि यह जो है, हमारा 205 से लेकर के, आगे के section जो 299 तक हैं, यह बहुत dry area है, और यहां से limited ही question हमसे JLO के exam मे बहुत जादा पूछे जाएंगे, और बहुत जादा हमारे लिए important रहेंगे, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैंने अपना काम start कर दिया है, आज की class में आपको जो है, मैं 205 से लेकर के, आगे के sections पर कराने वाला हूँ, और यह बहुत dry area है, बहुत limited questions, इससे हमेशा आप से पूछे जाते हैं, filing of list of the witnesses by complainant before issuance of summons or warrants to the accused under section 204 CRPC is mandatory, directory, neither mandatory nor directory, या फिर either mandatory और directory, CRPC धारा 204 के तहत, ROP को summons या warrant जारी करने से, पहले सिकायत करता गवाओं की सूचना दाखिल करना, CRPC अनवार निर्देश को, आप चारो option पढ़िए और इसका जल्दी से सही answer जल्दी से इसका सही answer करेंगे सारे लोग, कि इसका सही answer क्या है, चलिए, क्या answer किया है आप लोगोंने, option A, mandatory filing of list of witnesses by complainant before issuing the summons or warrant accused under section 204 CRPC के according, option number A, लेकिन कुछ लोग इसका option number C भी जवाब दे रहे हैं, ठीक, तो इसका जो सही answer है, वो है option number A, is the correct answer, ये क्या है, हमारा अनिवार होता है, mandatory होता है, clear, तो इसको एक बार read करेंगे, no summons or warrant shall be issued against the accused under subsection 1, क्या कह रहा है, यहाँ पर अभियोजन, पक्स के गवाओं की सूची में दाकिल होने तक, उपधारा एक के अधीन, आरोपी के खिलाफ कोई भी summons or warrant जारी नहीं किया जाएगा, यहाँ क्या बताया गया, कि कोई भी summons or warrant issue नहीं किया जाएगा, as per section 204 के according, कब, until a list of the prosecution witness has been filed, जब तक कि prosecution के witness की list फाइल नहीं करी गई है, तब तक कोई भी summons or warrant issue नहीं किये जा सकते, ठीक, दूसरा यहाँ पर क्या गह रहा है, in a proceeding instituted upon a complaint made in writing, every summons or warrant issued under subsection 1, shall be accompanied by a copy of such complaint, ठीक तो क्या कह रहे है, कि अगर हमने witnesses की list मगा ली है, witnesses की list फाइल हो चुकी है, prosecution की, तो इस case में कोई भी summons or warrant issue किया जाएगा, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि जो हमारी complaint की copy होगी, वो भी उनके साथ attach करके भेजी जाएगी, इसी वज़े से यहाँ पर word shell का इस्तमाल किया गया है, किसका shell word का इस्तमाल किया गया है, इसी वज़े से यहाँ पर हम इसको mandatory मानते हैं, clear हुई, तो option number A is the correct answer, ठीक, तो कल यहाँ पर छोड़ा था, अब इससे हम जो है क्या चल रहे हैं, इससे आगे चल रहे हैं, next question है, which provision of the code of criminal procedure 1973 empowers the presiding officer to dispense with the personal attendance of the accused at the time of recording of evidence, ठीक, तो recording of statement of witness, 299, 273, 205, 285, दंड प्रकिया सहता, 1973 का कौन सा प्रावधान, पीठासी अधिकारियों को गवाओं के बयान दर्ज करते समय किसी अभिवक्त की, अभिवक्त उपस्तिती से छूट देने का अधिकार देता है, धाया 299, 273, 205 या फिर 285, अब आप को इसका बिल्कुल सही जवाब देना है, कि कौन सा section हमें बताता है, किसके statement of witnesses के respect में, जहाँ पर personal attendance को dispense कर दिया जाता है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि इसका जो सही आंसर है, वो है हमारा section number 205 of CRPC, तो option C is the correct answer of this question, C जो है क्या है, इसका बिल्कुल सही रहा है, एक बार यह पहले बता दो, फिर हम जो है session को आगे continue करेंगे, कल मैंने आपको बताया था कि आपको लगबग section 300 तक पढ़के आना है, तो 300 तक मतलब 298 तक आपने इसको complete किया है, या नहीं किया, पहले यह बताईए, और यार 70 बच्चे live बैठकर देख रहे हो, like कर रहा है, उसमें एक like का बटन है, उसको दवाने में क्या परेशानी है, free classes है, अगर paid classes होती तो सारे बच्चे like करकर के जाते, क्योंकि सब को पता है कि पैसे दे रखे हैं, तो पढ़ना ही है, free classes है, तो हम तो like भी नहीं करेंगे, भई या हम तो आएंगे class को लेंगे, देख to the classes हवाजी, हम अभी JLO की तियारी कर रहे हैं, और इन JLO की classes में हम पूरे course को complete करने वाले हैं, 15 October तक, और ये मेरी classes आपको daily, शाम को 6 वजे मिलती हैं, clear, शाम को 6 वजे ये classes मिलती हैं, मैंने अभी Constitution of India करा दिया है, आगे 3 classes और CRPC होंगी, उसके बाद लगबग 20 गंटे CRPC हम complete कर चुके होंगे, और JLO की preparation हम उसके exam pattern पर कर रहे हैं, exam pattern पर करने का क्या मतलब है, कि अगर हम बात करें JLO exam की, तो इसमें MCQ based आपके 4 paper होते हैं, ठीक, एक Constitution का होता है, दूसरा आपका CRPC, CPC procedure का, तीसरा evidence के साथ आपको other acts पूछे जाते हैं, और pleading drafting पूछी जाती है, चौथा होता है आपका language paper, तो ये चारो ही paper को हम जो है, तीन law के paper में आपको इसमें 15 October तक cover करा दूँगा, और आपको करना क्या है, language paper को जो है, अपने आपसे तयार करना है, तो हम JLO की पूरी complete तयारी इस course में कर रहे हैं, और अपने paper के exam basis पर ही ये तयारी है, मैं आपको बिलकुल करा रहा हूँ, clear, अगर आप इसका bare act reading के साथ सारी चीज़े समझना चाते हैं, तो श्रिमी में की CRPC की class daily basis पर 5-6 PM तक आपको इसी channel पर, study IQ judiciary channel पर देखने को मिलती है, और आप यहाँ पर क्या कर सकते है, मैडम से जुड़कर भी अपनी सारे doubts को clear कर सकते हैं, CPC ज Tuesday के बाद में आपका CPC start हो जाएगा, और हम CPC को भी लगबग 14-15 classes में पूरा cover करने वाले हैं, जो भी आपकी सारी चीज़े CPC के respect में जितने भी doubt हैं, वो सारे doubts आपके जो है यहाँ पर पूरी तरीके से क्या होंगे, cover हो जाएंगे, clear, तो आपको मेरी ये class आपको daily 7 बज पूरी तरीके से आपको daily basis पर ये classes प्रोवाइट की जाती है, moving ahead, next question पर आईए, बता दिया classes के बारे में सारी, चलो, under section 206 of CRPC, criminal procedure code, petty offenses means, क्या कह रहा है, दंड सहेता प्रिक्रिया की धारा 206 के तहर छोटा अपराद का अर्थ है, option A, कोई भी अपराद केवल जुर्माने मे तहर दंडनी है, अपरादों का कोई भी अपराद, कोई भी अपराद केवल 1000 रुपे से अधिक जुर्माने के लिए दंडनी है, या फिर उपरुक्त में से कोई नहीं, आपको इसका सही जवाब देना है, जल्दी से बताईए, क्या कह रहा है, any offense punishable with fine only, any offense punishable with motor weak tech 1939, any offense punishable only with not exceeding 1000 रुपीज, none of the above is the correct answer, as per section 206, petty offenses का क्या मतलब है, ये question आप से पूछा जा रहा है, जल्दी से बताईए, देखते हैं, कितने लोग इसके सही आंसर देते हैं, कितने लोग इसके सही आंसर देते हैं, very nice, petty offenses as per section 206 of criminal procedure code, any offense punishable only with fine, not exceeding 1000 रुपीज is the correct answer of this question, तो option C is the correct answer, चलिए, आगे चलते हैं, next question पर, under section 209 of CRPC, which one of the following cases can be committed to the court of session by a magistrate, if it appears to the magistrate that the offenses travel exclusively by the court of session, ठीक, तो CRPC की धारा 209 के तहत, निम लिखित में से कौन सा मामला magistrate द्वारा सस्त्र नियाले को सौपा जा सकता है, ये magistrate को ये प्रतीत होता है, कि अपराद विशेश रूप से, जो है, सत्र नियाले के विचारन में है, ठीक, option A, the case instituted in police report, the case instituted otherwise, then on a police report, option C, both first and second, option D, none of the above is the correct answer, बताएं फटाफट से इसका सही answer क्या होगा, यहाँ पर आपसे दो चीजे पूछी जा रही है, option number C और option number D के बारे में, तो आपको यहाँ पर क्या पूछ रहा है, 209 के according पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि दोनों ही मैंटस में ऐसा किया जा सकता है, clear, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, option number C, जो है, इसका क्या होगा, option number C is the correct answer, सारे ही स्टुडेंट्स आज पढ़के आए हैं, सर, English side खड़े हुआ करिये, अभी खड़ा होता हूँ, English side, रुको, चलिए, next तो इस question का जो answer है, इस question का सही answer है, option number C, अब आते हैं, हम next question पर, ठीक है, चलिए, next question पर आईए, फटापट से, in case of merger of the complaint with the police report, that procedure to be followed for the trial, ठीक, police report के साथ, सिकायत के विले के मामले में, मुकदमे के लिए, अपनाई जाने वाली प्रिक्रिया, सबसे पहले, shall be a complaint case, shall be of the case of institute on the police report, shall be both as per the convenience of during trial, option D, shall be one of the directed by the magistrate, ठीक, सिकायत का मामला होने पर, police report के मामले कायम किये जाने के बाद, परिक्षड के दौरान सुविदा के अनुसार, या फिर दोनों होंगे, magistrate या फिर दोनों होंगे, या फिर D option, magistrate दौरा, निर्देशित अनुसार, जल्दी से बताएं, इतने दिन, इंगलिश वालों की सुनी है, अब आपकी सुन लेते हैं, चालो यार, देखो, question करने से मतलब है, मैं किदर भी खड़ा हूँ, मैंने हमेशा से ये कोशिश की है, कि हिंदी वालों के लिए उदर थोड़ी सी जगया बच जाती थी, तो मैं हमेशा इतने पाट के उदर खड़ा रहता है, अब देखो, यहाँ पर क्या समझाने की कोशिश की जा रही है, यहाँ पर एक question समझ में नहीं आया, question समझ में नहीं आया, यहाँ पर क्या कह रहा है, अब समझ लो पहले, फिर उसका answer हम देखेंगे, अगर एक matter ऐसा है, जहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है, कि एक matter में पुलिस रिपोर्ट के उपर भी जो है क्या, केस को फाइल किया गया है, और दूसरा किसका, कम्पलेंड के बेसिस पर भी केस को फाइल किया गया है, अब आपको यह पता करना है, कि मैंने आपको बताया था, कि पुलिस रिपोर्ट के बेसिस पर कब F.I.R. लॉज करने के बाद पर केस फाइल होता है, जहाँ पर investigation होती है, और दूसरा तरीका होता है, क्या दूसरा तरीका होता है, कि पुलिस रिपोर्ट तो हो गया, investigation जहाँ पर हमें F.I.R. कराने जाना ही पड़ेगी, दूसरा complaint जब हम judicial magistrate को क्या करते हैं, judicial magistrate को पूरी तरीके से अपने 190 के process को follow करने के बाद, clause 1 A, B, C मतलब CPI के concept को follow करते हैं, और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर magistrate order करते हैं 156 clause 3 के according, किस तरीके से क्या करना है, किस तरीके से cognigence लेना है, ठीक, तो जो इस procedure को follow करके, अगर कोई case institute हुआ है, या फिर F.I.R. को कराकर, police report पर कोई case institute हुआ है, अगर इन दोनों cases का merger कराया जाता है, मतलब command club करा दिया जाता है, तो इसमें हम किस तरीके का procedure follow करेंगे, ये चीज आपको यहाँ पर पूछी गई है, ये आपके question की बात कर रहा है, तो यहाँ पर बताया गया है, कि जो हमारा police report पर लिया गया cognigence है, उस case की तरह, इस case को क्या है, trial चलाया जाएगा, और ऐसे ही treat किया जाएगा, clear हुई इतनी बात, चलिए, next question पर आईए, सब को देखेगा, tension लेने की जरूवत नहीं है, in which case, it was held that, at the time of framing of charges, or taking cognizance, accused has no right to produce any material, option A, unreligy versus state of Bihar, state of Udisha versus Devendra Nath, option C, Bunny Singh versus state of UP, Pritap Singh versus state of Jharkhand, क्या कहे रहा है, किस मामले में यह माना गया है, कि आरोपत्य करना, या संग्यान लेने के समय, आरोपी का, कोई समेग्री, समेग्री पेस करने का अधिकार नहीं है, ठीक, चार cases आपको देख रहे हैं, I hope it is clearly visible to all students, चाहें वो English के हो, चाहें वो Hindi के हो, अब तो सबको देख रहा है ना, मेरे देखने से मतलब नहीं है, question आना चाहिए, और question के आपके सही जवाब आने चाहिए, अगर इतना हो रहा है हमारी classes में, कि मैं नहीं देख रहा हूँ, और question देख रहे हैं, state of Odisha versus दिविंदर नाथ के landmark judgment में बताया गया है, option number B जो है, बिल्कुल सही answer है, clear, अब इसका फटाफट से, ये बताओ कि इतने question कराए, अब तक समझ में आया है, कुछ भी या सब उपर से जा रहा है, इतने सारे question कराए, कुछ समझ में आ रहा है, जो हम से यहाँ पर पूछे जाते हैं, और उनी questions को हम जो है, आज discuss कर रहे हैं, बस इस topic से related, जितने भी important हमारे case law है, वो मैं आपको जो है, पूरी तरीके से बताता जा रहा हूँ, ठीक, चलो, आ रहा है तो फटाफट से session को like कर दो, यारे एक बार सारे, चलो, next question पर आते हैं, like कर दीजे जल्दी से, next question, error और omission in framing of charges, आरोप तय करने में 30 या चूक, option A, is material in all circumstances, shall initiate the trial, is material only if has occasioned pressurized to the accused, option C, it immaterial in all cases, option D, entities the accused entitled, entitled the accused to an acquittal, ठीक, सभी परस्तितियों में, महतपूर और मुकदमे को खराब कर देगा, यह केबल तभी महतपूर है, जब इसके अभिवक्त के प्रतिपूर्व गहा, उत्पन हुआ, option C, सभी मामलों में, सरानिय है, या फिर अभिवक्त को बरी कर दिया जाएगा, अब यहाँ पर पूछा क्या गया है, अब यहाँ पर पूछा क्या गया है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है, कि अगर, charge framing की गई है, मतलब, charges को frame किया गया है, और उसमें कोई error है, या फिर कोई omission है, तो इस case में, क्या पूरी तरीके से, वो trial initiate हो जाएगा, जो भी court to trial को चराला है, या फिर वो जब initiate होगा, जब accused के उपर, कोई भी क्या, कोई भी चीजों का इस्तमाल हो रहा है, या फिर गलत, जो है क्या जा रहा है, जो charge frame किये जाते हैं, framing of charges में, अगर कोई error होता है, या फिर जो है क्या होता है, omission होता है, ठीक, error और omission का अगर case है, तो यहाँ पर दो चीज़ें देखने को मिलती है, सबसे पहली चीज़ क्या है, सबसे पहली चीज़ देखने को मिलती है, कि यहाँ पर अगर कोई भी substantive question of law का violation हो रहा है, जो भी हमारे error और omission हुए है, charge framing करते समय, तो इस time पर जो है हम क्या करेंगे, visiate कर देंगे proceedings को, या फिर accused से related, accused के उन गलत charges के लगाए जाने पर, कुछ ज़्यादा क्या grave injustice हो रहा है, उस time पर हम visiate कर देंगे, और तीसरी important बात, जो आपको याद रखने वाली है, इस question से related, 460, 461, CRPC के यह दो section है, जहां पर आपको बताया गया है, कि कब CRPC की proceeding, visiate कर जाएंगी, और trial को incompetent बाना जाएगा, और कब CRPC में, visiate करेंग, proceeding visiate नहीं करेंगी, तो हम जो है, इसको इसके साथ read करके, हमेशा पढ़ते हैं, तो इसका जो सही answer है, यह केबल तभी महतपूर है, जब इसके अव्योक्त के प्रत, पूर्वा गाहा उत्पन हुआ हो, ठीक तो option number, B is the correct answer of this question, clear, B जो है, इसका बिल्कुल सही जबाब है, आगे चलते हैं, next question पर, addition and alteration of charges, has been provided under, बहुती easy question है, क्या पूछ रहा है, कि जो हमारा प्रवार में, व्रद्दी या परिवर्तन के, अंतरगत प्रावधान किया गया है, 214 CRPC, 215, 216, या फिर 218, बताईए, आपके according, इसका कौन सा सही answer होना चाहिए, majority कह रही है B, और answer है इसका C, 216 में बात की गई है, कि हम किसी भी चार्ज में, कुछ alteration कर सकते हैं, मतलब उसको कम कर सकते हैं, या फिर किसी भी चार्ज में, addition भी किया जाता है, addition मतलब कुछ charges लगाए गए, magistrate के दौरा जब charge frame किये गए, उसके बाद देखने को मिलता है, कि कुछ और act किये गए हैं, और in act के according क्या किया गया है, in act के according कुछ और charges लगने हैं, तो ऐसे charges को क्या किया सकता है, addition में लाया जा सकता है, उसके उपर, और alter करना है, alter मतलब इसको जो भी लगाए गए charges हैं, उसमें से किसी भी charges को हटाना है, तो इसको हटाया भी जा सकता है, ये बात हमें CRPC के 216 section 216 of CRPC में देखने को मिलती है, moving ahead, next question पर आईए, when shall the prosecutor and the accused be allowed to recall the witness, क्या कह रहे हैं, अभियोजक और अभियोक्त को गवा को वापस बुलाने की अनुमती कब दी जाती है, option A, the court has explained the charges of the accused, option B, the accused want to cross examine, option C, when a charge is altered or added by the court, option D, in all of the condition, बताएं फटाफट से इसका सही answer आपके according क्या होना चाहिए, prosecutor and the accused allow to recall the witness, अब आपसे यहाँ पर पूछ क्या रहा है, यहाँ पर आपसे दो important चीज़े पूछी जा रही है, और वो important चीज़े क्या है, कि जो हमारा prosecutor है, या accused है, वो जो है उसको कब witness को दुबारा से बुलाने के लिए बुला जा सकता है, तो सबसे पहले, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि जो इस question का सही answer है, वो है option number C, जब हमने क्या किया है, पहले, इस process को समझ लो, most important process है, आप लिखने की जगा नहीं मिल रही है, answer C, इसका क्यों सही है, देखो, यहाँ पर समझो, यहाँ दिखाई दे रहा है, एक व्यक्ति के उपर, charge frame किये गए, charge frame करने के बाद, कोई भी accused person का, जो है trial सुरू हो जाता है, यह बात मैंने आपको बताई थी, criminal procedure का trial, किस line पर काम करता है, ठीक तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, कि जब सारी चीज़े trial स्टार्ट होता है, तो यहाँ पर जो भी accused person के, या फिर जितने भी witnesses other person के हैं, उनको क्या गिया, examine कर लिया गया है, मतलब उनका examination हो चुका है, cross examination हो चुका है, सारी चीज़े examine की जा चुकी है, इसके बाद में हमें देखने को मिलता है, कि अगर कोई भी जो इस trial यहाँ पर, इस जगा पर यह सारी चीज़े हो गई, examination, re-examination, cross examination हो चुका है, लेकिन उसके बाद में कुछ ऐसे charges को क्या किया जाता है, या alter किया जाता है, तब हमें देखने को मिलता है, कि यह सारी चीज़ें, यहाँ पर दुबारा से इन सारे witnesses को, या accused person को बुलाया जा सकता है, किसके लिए examination करने के लिए, ठीक तो यहाँ पर कब बुलाया जाएगा, जब कोई भी नया alteration किया गया है, या फिर कोई भी addition किया गया है, तब हम उसको दुबारा से cross examination के लिए बुलाते हैं, तो when a charge is altered or added by the court, that is the correct answer of this question, option C जो है इसका बिल्कुल सही जबाब है, moving ahead, next question पर आते हैं, under section 219 of criminal procedure code, the offense of same kind means, ठीक क्या गह रहा है यहाँ पर, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि 219 of CRPC के according, same kind के offense की क्या definition है या क्या मतलब है, जल्दी से आप इसके 4 options को पढ़िए और answer कीजिए, देखे पहला option कह रहा है, when they are punishable with the same amount of punishment, option B, when they are punishable under the same section, option C, when they are punishable with the same amount of punishment, under the same section of the Indian Penal Code, और any special law or the local law, option D, none of the above, majority का answer आया है, majority का answer आया है, option number C, तो जब हम बात करते हैं, section 219 of CRPC की, तो offense of same kind का मतलब है, when they are punishable with the same amount of punishment, under the same section of Indian Penal Code, और any special or the local law, इसका मतलब, जब भारतिय डंद सहेता के, या किसी भी विशेषिस्तान के कानून को, समान धारा के तहत, समान सजा से, डंदनी हो, तब जो है, हम क्या कर सकते हैं, 219 के तहद, एक ही तरह के अपरादों का मतलब, जो है, इसको जोइन किया जा सकता है, जब हम बात करते हैं, किसकी, और charges को alter करने की, जोइन करने की, तो हमें देखने को मिलता है, कि अगर, same kind के offenses, अगर कोई भी इनसान कर रहा है, तो उसको जो है क्या, जोइन करके, हम एक ही trial में try कर सकते हैं, clear, तो option C, जो है, इसका विल्कुल सही जवाब है, next question, in case, in the case, in which a judgment is given, that a person is guilty of, one of the several offense, specified in the judgment, but that is, but that it is doubtful, of which one of the offense, he is guilty of, the offender shall be, option A, acquitted of all the charges, retrial for all the charges, punished for offense, carrying the lowest punishment, punished for the offense, carrying the highest punishment, आज क्या सारे कोश्चनों के answer C हैं क्या, क्यों, आज सारे कोश्चनों के answer C हैं क्या, punished for the offense, carrying the lowest punishment, this is the correct answer, आज तो आँख बंदगर के CCCC लगाए जा रहे हो, सारे answer C हैं, बताई ये, yes sir, option C is the correct answer, punished for the offense, carrying the lowest punishment, option number C, जो है इसका बिल्कुल सही, जवाब है, clear, चलिए, आगे चलते हैं, JLO में बहुती easy question आते हैं, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है, JLO में इसी standard के question आप से पूछे जाएंगे, अगर आप previous year paper को उठा कर देखेंगे, previous year paper को उठा कर देखेंगे, तो आपको देखने को मिलेगा, कि इसी level का paper आप से पूछा जाता है, ठीक, अब तक सारे level चाहें, 2013 का paper हो, 2016 वाला हो, 2019 वाला हो, इस तरीके के ही similar question पूछे गए हैं, और इसी जो है क्या, ऐसे ही question आप से इस बार भी पूछे जाएंगे, ओके, next question पर आते हैं, C is the correct answer, what is the, what is true about the court of session, court of session के respect में, क्या जो है, बिल्कुल सही जानकारी है, it can take the cognizance without commitment, it cannot take the cognizance without commitment, option C, it can take the cognizance on the DM recommendation, option D, it can take the cognizance if, चालांज put up by SP, किसकी बात कर रहे हैं, court of session की बात कर रहे हैं, क्या court of session के पास, किसी भी matter का, cognizance लेने का अधिकार होता है, या नहीं, ये चीज आप से पूछी जा रहे हैं, अब देखो, trial start हो गया है, तो trial के sections को, एक बार जो है, detail में, यहाँ पर मेरे साथ discuss कर लो, पूरे trial के concept को समझा देता हूँ, फिर उसके बाद में क्या गरेंगे, उसके बाद में, इस से related सारे MCQ rapid fire, को इसके round में कर लेंगे, ठीक, तो यहाँ पर इसका जो answer है, it can not take the cognizance, without the committal, जब तक नीचे वाले court, जो है, हमारे court of session को, क्या, जब तक committal नहीं करेंगे, किसी भी case का, तब तक court of session के पास, कोई भी क्या अधिकार नहीं है, कि वो direct, जो है, किसी भी matter पर, cognizance ले सके, ठीक, तो option number B, is the correct answer of this question, अब यहाँ पर एक important चीज़ समझ लीजिए, जो मैं आपको, court of session के respect में, बताना चाता हूँ, बला खराब हो गया आज, तीन stages होती है, basically, पहली होती है, FIR register कराना, FIR के बाद investigation होता है, investigation के बाद में, आपको देखने को मिलता है, कि जब कोई भी क्या, police report submit कर दी जाती है, judicial magistrate साब को, judicial magistrate साब क्या करते हैं, इस पर अपना judicial mind apply करेंगे, और यह देखेंगे, case बनता है या नहीं, और फिर उसके बाद अगर बनता है, तो क्या करतेंगे, charge framing कर देंगे, charge को frame कर दिया जाएगा, और उनके उपर, फिर यहाँ पर जैसे ही, charge frame होंगी, इस से लेकर judgment तक का, जो है क्या होता है, trial का stage होता है, तो हमने ये तीन चीज़ देखी, investigation हमेशा से कौन करेगा, police करेगी, inquiry हमेशा कौन करेगा, judicial magistrate के द्वारा की जाएगी, तो inquiry का procedure यह हो गया, यहाँ पर अपना mind apply करके, और charge framing तक वो सारी चीज़े, inquiry के अंदर आती हैं, जब हम trial की बात करते हैं, तो हमें बहुत सी चीज़ा देखने को मिलती हैं, अब आजाईए, कि trial हमारे कितने प्रकार के CRPC में provide किये गए हैं, section 225 से start होता है, 237 तक, important है JLO के लिए लिए लिखते जाना साथ साथ में, क्या है, court of session trial, कौन सा, court of session trial जो है, कब इसको deal करेगा, ये इसका पूरा trial का procedure, अगर ये procedure, charge framing के बाद ऐसा लगता है, कि court of session में इसका trial चलना चाहिए, क्योंकि punishment के basis पर क्या किया गया है, punishment के basis पर इन सारी चीज़ों को define किया गया है, और जब हम बात करते हैं, punishment की, तो CRPC में आपको पता होगा, कि अगर hierarchy को मैं आपको बताऊँ, तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा, session judge, या फिर आप इसको court of session भी बूलते हैं, इसके साथ में ही इनका काम को हलका करने के लिए, additional session judge बिठाए जाते हैं, इसके नीचे एक assistant session judge आपको देखने को मिलता है, उसके नीचे आपको क्या देखने को मिलता है, chief judicial magistrate देखने को मिलते हैं, उसके नीचे judicial magistrate first class होते हैं, ये judicial magistrate second class होते हैं, ऐसे hierarchy होती है, इनके पास कितनी power है, इनके पास power है कि ये जो है, एक साल तक की punishment के सारे मुद्दों को सुनेंगे और 5,000 रुपे तक का fine चिपका देंगे ठीक है इनके पास कितनी है 3 साल तक की और 10,000 रुपे तक का fine ये 7 साल की सजा सुना सकते हैं और any amount of fine दे सकते हैं अब यहीं से determine होता चला रहा है starting से ही कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि एक साल तक का अगर किसी भी matter में जुर्माना या फिर 5,000 तक का जुर्माना है या एक साल तक की सजा है तो कौन देगा उस matter को judicial magistrate first class जो है क्या करेगा सुनेगा दूसरा क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पर देखने को मिल रहा है GM first class की power है 3 साल और जो है 10,000 रुपे तक के cases को सुनना तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर एक 3 साल तक की सजा दी जानी है मतलब theft theft की punishment हो नहीं है तो उसमें judicial magistrate second class 7 साल तक CGM assistant session just 10 साल तक की punishment दे सकता है additional or court of session any punishment दे सकते है बट अगर यह क्या देते हैं हमारे death penalty को देते हैं तो death penalty क्या होती है subject to the confirmation of high court होती है 366 के according और इसके उपर high court होती है जो कि कोई भी punishment any punishment और any fine को impose कर सकती है that is clear इतनी बात clear हुई तो अब आपको यहाँ पर क्या देखना है अब आपको देखना है कि जो यह trial चल रहा है यह वाला यहाँ पर ध्यान दीजेगा उपर यहाँ समझा रहा हूँ यहाँ पर ठीक है यह जो trial चल रहा है इसके अलग-अलग basis पर जो है हमें बताए गए है procedure 225 से 236 quote of session हो गया उसके बाद 238 से लेकर 250 तक हमारा क्या होगा warrant trial चलेगा ठीक है फिर 251 से 259 तक summons trial चलेगा और 260 से लेकर 265 तक summary trial चलाया जाएगा ठीक है क्या होगा तो इस तरीके से हमें यह सारे चार्ट trial देखने को मिलते हैं और यह according to the punishment दिये जाते हैं यहां से compare कर लेना तो यह दोनों ही चार्ट आमने सामने बना लो तो आपके JL.O. के कम से कम 10 question इन सारी चीजों से तयार हो जाएंगे ठीक तो अब हम अपना move कर रहे है किस पर हम move कर रहे है court of sessions पर अब जल्दी जल्दी आपको rapid five round में इसका answer देना है which one of the following court can try a case punishable with the life imprisonment life imprisonment तक की punishment कौन से court के द्वारा दी जा सकती है judicial magistrate first class session judge chief judicial magistrate या फिर all of the above ठीक तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि जो हमारा सस्त्र नियाले है मतलब session judge है वो जो है life imprisonment तक की death penalty of life imprisonment वही दे सकते है clear आगे चलते हैं be is the correct answer rapid five शुरू हो गया जल्दी जल्दी दो answer the procedure of summons cases is provided in which one of the following cases अभी बताया है मैंने सही answer बताना summons cases का procedure कहां से कहां तक provide किया गया है इस तरीके के आपसे court of session के sections पूछे जा सकते हैं warrant trial के पूछे जा सकते हैं summons trial के पूछे जा सकते हैं या फिर summary trial के भी जो है sections number basis question आपसे हमेशा JLO में देखने को मिलते हैं तो अगर हम इसकी बात करें तो 151 से लेके 259 तक summons procedure के बारे में हमको बताया गया है तो भी इसका सही जबाब है आगे चलते हैं next question पर in the interest of justice of magistrate has power to try a case summon cases as a warrant case wherein the offense to a tried there under is punishable with the imprisonment exceeding six month exceeding four month exceeding one year none of the above जल्दी से answer करिए बी चार मंत नई option number a is the correct answer exceeding six month के matters को हम जो है summons class के से जो है warrant cases पर trial चला सकते हैं तो option number a is the correct answer read the section 259 of CRPC that is also important और उसी से related यह हमारा question है moving ahead next question पर आईए which one of the following courts can try summarily offense mentioned in 260 of the criminal procedure court any chief judicial magistrate any metropolitan magistrate any magistrate of first class especially empowered by the high court या फिर all of the above किसकी बात कर रहा है 260 की बात कर रहा है तो 260 की सुनवाई कौन सी अदालतों के द्वारा की जा सकती है summary trial के offenses में ठीक तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि as per 260 summary procedure की बात करे तो chief judicial magistrate, metropolitan magistrate, magistrate of first class और आपको देखने को मिलेगा magistrate of first class especially empowered by the high court इस काम को करने के लिए बताया गया है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यह सारी चीज़ें के all of the above is the correct answer as per the section 260 of CRPC के according next question पर आते हैं यह question repeatedly पूछा जाता है कि अगर हम बात करें किसकी summary trial की तो यहाँ पर हमें maximum imprisonment कितना देने का अधिकार होता है ठीक three month six month nine month या फिर एक year पूछ रहा है आपसे क्या summary trial चलाने की summary trial में हम कितना punishment दे सकते हैं section 260 से start होकर 265 तक चलने वाला यह जो है पूरा procedure हमें क्या बताता है कि हम summary trial में सिर्फ और सिर्फ कितनी सिर्फ और सिर्फ तीन मंत की punishment दे सकती है तो तीन महीने option a जो है क्या हो जाएगा इसका विल्कुल सही answer हो जाएगा moving ahead the chapter of plea bargaining is added to the CRPC by the option a criminal amendment act 2005 criminal amendment act 2005 criminal amendment act 2006 criminal amendment act 2003 क्या गह रहे है plea bargaining के concept को जो है कहां पर किस जो है अमिड्मेंट से जोड़ा गया है यह answer आपको करना है कि ट्राइल से related कोई question गलत तो नहीं होगा एक बार पहले इतना बताओ फिर मैं प्लीग वार गेंग को आगे continue करूँगा पहले इतना बताइए कि ट्राइल से related चाहें हमारा court of session trial हो summary trial हो warrant trial हो या summons trial हो इससे जादा इससे जादा जो है क्या आपका इससे अब कोई question गलत तो नहीं होगा फटाफट से बता दें कोई question अब गलत तो नहीं होगा इतने ही जेलो के लिए important है क्योंकि पूरा summary trial और आपका warrant trial और आपका court of session trial जेलो में detail में नहीं पूछा जाएगा clear ठीक है मज़ा आया सारी चीज़े बता दी कौन कितनी तब की punishment देगा और कहां पर कितने offense के बाद कौन से court में matter जाएगा ये भी मैंने आपको बता दिया है प्रसांत जी कह रहा है शायद पहली बार class में आये के अगर इतने easy question आएंगे ना तो सबका selection हो जाएगा ठीक तो प्रसांत जी अगर इससे भी easy question आए और आप मतलब first rank ले आएंगे तो मुझे बहुत जादा खुशी होगी ठीक लेकिन इसी standard का paper आता है जब paper का peer pressure होता है exam का वो handle नहीं होता law तो मैं करा दूँगा law के तीनो paper मैं आपके करा दूँगा 15 October तक ठीक और इसी से related सारी class है मैं तो आपको question basis पर ये सारे concept समझा रहा हूं ठीक है लेकिन अगर आप ठीक है अगर आप क्या कहते है इसके bare act को भी complete करना चाहते हैं बहुत सारे बच्चों क आपको पूरी तरीके से यहाँ पर हमें bare act की reading करनी है तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है कि कैसे bare act को जल्दी जल्दी से cover करें तो उसके लिए जो आपकी request थी उसको accept किया गया है और JLO का पूरा का पूरा free course मैं यहाँ पर 6 से 7 लेता हूं ऐसे ही bare act के सारी classes करा देंगे और जितने भी JLO के बच्चे इस बार के first paper को qualify करने के बाद interview में जाएंगे उनके लिए interview guidance program भी free of cost कराया जाएगा clear ठीक तो वो glass भी आप ले सकते हैं वहाँ पर भी सारी चीज़े आपको cover कराई जा रही है bare act के respect से CRPC उन्होंने start किया है इसरी class करा दी है कल उनकी fourth class होने वाली है तो उस class का भी फाइदा उठाई और comprehensive JLO की तयारी कर लीजिए और complete तयारी करने के बाद आप इस बार JLO देने जाना बस आप lack करोगे तो एक जगा पर जो आपका fourth paper है that is language paper जहाँ पर आपको English और Hindi के 70-75 questions आएंगे तो उस पर major focus र separately pass होना है अगर ऐसा नहीं कर पाऊगे तो यह मान के चलना के आपका number नहीं आने वाला है clear अपना Hindi का bear act खुलो उसमें Hindi में नहीं है तो bear act से pढ़ा रही है और कहीं से तो पढ़ा नहीं रही है तो Hindi का bear act खूल के बैठ जाये करो और madam बोलती तो हिंदी में यह न तो हिंदी के अपने सारी चीजों को बहाँ पर लिखते रहा करो ठीक है जिससे के आपका क्या होगा आपका और अच्छा तरीके से JLO की preparation हो जाएगी तो plea bargaining का concept जो है हमारा कब से हमें देखने को मिलता है यह जो criminal amendment act 2005 जो कि act number 2 of 2006 enforce में आया है जो 55 2006 को enforce में आया उसमें हमें जो है क्या plea bargaining की concept देखने को मिलता है आपकी class ही लेनी है ठीक है हमारी class लेनी है तो आप हमारी class ले सकते हैं मैं daily 6 से लेकर साड़े 6 साथ बजे तक आता हूँ अगर इतना समझ में आ गया हो तो plea bargaining के concept को start कर दे प्ली बार गेनिंग के concept को start कर दे ए option b is the correct answer of this question moving ahead plea bargaining related 4-5 question आपके jail में पूछे जा सकते हैं section 265a of CRPC applies to the cases where the punishment is for 7 years more than 7 years 10 year or life imprisonment CRPC की धारा 265a उन मामलों पर लागू होती है जहां पर सजा 7 वर्स 7 साथ साल से अधिक 10 वर्स या फिर आजीवन कारावास होता है ठीक तो यहां पर क्या कह रहा है पूछ रहा है 265 के according 265a क्या है हमारा plea bargaining है जिसको 2005 के criminal amendment से जोड़ा गया जो 5-5-2006 को force में आया ठीक इसमें जितने भी offenses जिनकी punishment 7 साल से कम की है तो यह accused को एक right दिया गया है कि अगर उसको ऐसे किसी भी offense में punishment दी गई है जहां पर 7 साल से कम की उसकी punishment है तो उसके पास अध जा की मतलब bargaining कर सकता है quote के सामने और accused person से जो है इसको क्या कर सकता है इसको complete कर सकता है ठीक तो यह जो है at least 7 years का जो concept है हमें यहाँ पर दिखाई देता है उसके बाद के ही sentences को यहाँ पर पूरी तरीके से plea bargaining के concept में जो है bargain किया जा सकता है तो option A जो है इसका विलकुल सही जावधान लागू होते है option A offense affecting social economic condition of India, option B offense committing against women, offense committing against children below the 14 years of age और none of the above is the correct answer पूछ कर रहा है provision relating to the plea bargaining is applicable to किस पर प्री bargaining का concept applicable होता है यह आप से पूछा जा रहा है चार चीज़ें आपको यहाँ पर देख रही है अगर हम बात करें plea bargaining की तो ऐसे offenses जो social economic condition को effect करते हैं उन पर जो है 265A plea bargaining का concept नहीं लगता ऐसे offenses जहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि offense against women है बूमेन है मतलब पॉसको बगेरा के offense है या फिर ऐसी IPC की धाराएं जहाँ पर महला के विरुद कोई भी offense किया गया है उन पर भी जो है plea bargaining कोट अलाव नहीं करेगी 265A का concept नहीं लागू होगा offense against the children below the age of 14 years इस पर भी जो है plea bargaining का concept apply नहीं होगा तो इसका जो सही answer है वो है option number D is the correct answer उपरुक्त मैं से कोई नहीं इस दी सही जवाब next question पर आईए under the criminal procedure code 1973 who was filed an application for plea bargaining अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर हम बात करते हैं 265A की तो जो plea bargaining की आपकी application है वो किसके द्वारा लगाई जाती है public prosecutor investigation officer victim of the offense या फिर accused of the offense बताएं अपरादिक प्रक्रिया सहेता 1973 के तहट plea bargaining में कौन सा आवेदन दायर कर सकता है लोक अवियोजक जाच अधिकारी अपरादी अपराद का मतलब victim of the जिसके अगेंस्ट में offense हुआ है या फिर अपराद का आरोपी तो हमें देखने को मिलता है victim क्यों करेगा अगर victim के फेवर में decision आया है तो victim accused की plea को bargain क्यों करेगा तो यहां पर आप clearly देख सकते हो जब 265A की बात होती है तो यहां पर यह accused का right है जिसने offense किया है उसको punishment दी गई है वो जो है क्या कर सकता है 265 के according अपनी punishment को कम कराने की दरख्वास्त कर सकता है बार गें कर सकता है तो D is the correct answer of this question clear next question पर आते हैं examination of witness in the absence of accused can be done under section 299 section 321 section 224 section 298 of CRPC क्या कह रहा है अवियुक्त की अनुपस्तिरी में गवाज से पूच्तास निम्न प्रकार से की जा सकती है 299 311 224 यहां पर 298 under section 299 of CRPC ठीक तो अब यहां पर हमने 299 CRPC का question देखा ठीक option number A is the correct answer और आज जो है हम अपना 300 से आगे continue करेंगे last session तक हमने जो है कहा तक कर लिया था last session तक हमने पूरा अपना 299 section CRPC तक कर लिया था इसके respect में 293 और 294 जो है 292 और 293 हां 292 और 293 क्या गर रहे हैं पूरी तरीके से आपको खुद से इसकी एक बार self reading ले लेनी है क्या self reading करनी है कि इसकी 292 की और 293 और CRPC की आज बहुत important हमें जो है पार्ट complete करना है और इस important पार्ट में जो है आज हम 300 से आगे 327 तक majorly basis पर सारे MCQs को करने वाले हैं clear अब यहाँ पर एक important बात कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं और जो भी हमने CRPC 1973 की इस marathon class में पढ़ा है वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त करना चाते हैं तो आपको अपूर शर्मा official इस telegram group पर मुझसे connect करना है यहाँ पर आप मुझसे कोई भी जानकारी ले सकते हैं और CRPC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीज़े हमने detail में discuss की हैं वो सारा content अपूर शर्मा official इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा और अपूर शर्मा 252 यह है मेरा instagram account इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूं तो आप message जितने भी लोग मुझसे connect हो कर अपना कोई भी doubt या सवाल पूछना चाते हैं वो अपूर शर्मा official 252 अपूर शर्मा official आप telegram पर जाकर सर्च कीजेगा आपको मेरा group मिल जाएगा इस group में मैं आपको daily basis पर जो है MCQ practices कराता हूँ जो के judiciary के और APO के prospective से बहुत ज्यादा important है प्लस इसमें मैं आपको current affairs चाहें वो legal current affairs हूँ या फिर आपके general current affairs हूँ या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं चाहें तो freshers के लिए या फिर जो है आपके advocate जो के experience advocate वाली हैं उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपक study IQ judiciary के live foundation batch 7 को join करना चाते हैं जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी हैं और इसमें admission लेने की 9 October last date है तो यह हमारा comprehensive plan है जहां पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी वो भी 12 महिने में ये पूरा batch live रहेगा और live classes में आप अपने teacherों से बात करके discussion करके अपने सारे doubts क solve कर सकते हैं अगर आप इस batch में admission लेना चाते हैं तो आपको APU का code use करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं admission लेने का क्या procedure होता है वो मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले आपको जो है Google पर जाना है और Google पर जाकर सर्च करना होगा study IQ judiciary जैसे ही आप Google पर जाएंगे Google पर जाकर आप सर्च कीजेगा phone से laptop से टैप से या फिर जो है सारी चीजों से study IQ judiciary यहाँ पर जो है आपको सर्च करना होगा जैसे ही आप study IQ judiciary को सर्च करेंगे study IQ judiciary को सर्च करेंगे हमारी original website पर जाएगा वहाँ पर आपको life foundation batch 7 का comprehensive plan लेगने को मिलता है 40,000 का यह batch है इसको आप मा validity के साथ ले सकते हैं buy now के option पर जब आप जाते हैं तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के तीन अक्षर का एक promo code डालना होता है चाहें आप capital में डालें या small में डालें APU मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे 24,999 में यह life foundation batch ना होता इतने सारे payments के option आते हैं जैसे ही आप जो है इन मेंसे किसी भी माद्यम का payment करेंगे आपको life foundation batch 7 में admission मिल जाएगा और ऐसे ही study IQ के जो है हर मन्त में एक life foundation batch launch होता है अगर आप भविस्च में या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई वेन भविस्च में judicial services की त तीन महीने बाद देखें तो उनके लिए भी study IQ के पास life foundation batch है जो बच्चे law colleges में है उनके लिए भी आपके जो है दो या तीन साल के program बनाए गए हैं जिसमें आपको पूरा law दो या तीन साल में complete कराया जाता है mentorship भी मिलती है handwritten notes भी मिलते हैं legal updates भी मिलते हैं और आप अपने college time से ही तैयारी कर सकते हैं तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्यम से payment करके इस batch को join करेंगे तो आपको APU के code को लगाने से मतलब मेरे code को लगाने से ये batch 24,994 मत की validity के साथ मिलेगा प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है that is called study IQ judiciary महापक ये भी आपको free of cost provide किया हैं आज ही जाकर इसमें enroll करिये सबसे पहला question है a person accused of an offense before a criminal court can be called upon to give evidences on oath अपराधिक अदालकतों के समक्ष किसी भी अपराध के आरोपी व्यक्ति को सपत पर साक्ष देने को बुलाया जा सकता है ठीक option A यहाँ पर कह रहा है upon a request in writing from the from the public prosecutor option B by an application made by a complainant by the direction of the court by the accused on his own written request सरकारी वकील के लिखित अनरोध पर सिकायत करता के द्वारा दिये गए आवेदन पर नियाले के निर्देश से अविविक्ति द्वारा सुयम लिखित प्राथना पत्र पर अब देखो यहाँ पर याद रखना कि आज का जो session है 300 से लेकर मैंने आपको कली बताया था कि 327 त सूला question JLO में directly ऐसे चिपके हुए मिलने वाले हैं तो यह question हमारा काहा से है यह question है हमारा किस से section number 313 से ठीक तो section 313 का यह question है बहुत ही interesting question आपसे यहाँ पर पूछा गया है जल्दी से इसका answer करिए और अभी तक class को ना like किया है ना ही अपने दोस्तों के साथ share किया है मैंने आज time पर class through कर दी तो बच्चे अभी तक आए नहीं है फटावर से session को like करो और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ share करो जिससे के सारे लोग इस class का benefit ले सके most important part पढ़ा रहा हूं आज CRPC का कल भी यही बात मैंने repeat की थी तो अगर हम इसके answer की बात करें तो आपक जब सपत पत्र पर अपने क्या evidences को देने के लिए कब by the accused on his written request जब आविविक्त स्वयम ही लिखित प्राथना करता है और यह बात बताई कहां पर गई है यह बताई गई है section 315 में accused person to be a competent witness accused person जिसके उपर charges लगे होते हैं उसको क्या किया जा सकता है उसको भी competent witness माना जा सक और इसकी जो क्या दो clause है उसको पढ़ लीजे बहुत ज़्यादा important है any person accused of an offense before a criminal court shall be a competent witness for the defense अब देखो पहले इतनी बात को समझो यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है 315 यहीं पर 315 समझा दे रहा हूं आगे जितने भी 315 से related question आएंगे वो गलत नहीं होने चाहिए ठीक तो अगर किसी भी accused के ऊपर कोई भी allegations लगे हैं तो वो क्या कर सकता है अपने defense में witness बनकर आ सकता है और अपने statement record करा सकता है यह बात हमारे clause 1 के first part में लिखी हुई है लेकिन यहाँ पर सर्त क्या है end में shell word का इस्तमाल हुआ है मतलब accused person आ सकता है हमारा witness बनकर और उसको competent witness court माने क्योंकि यहाँ पर word shell लिखा है and may give the evidence on oath in disapprove of the charges made against him दूसरा question यहाँ से बनेगा कि जो भी व्यक्ति मतलब जो भी accused person आया है as a witness बनके तो वो क्या कर रहा है वो अपने ही क्या अपने ही defense में सारी की सारी जो है चीजों को बता रहा है और यह सारी चीज़े कहां पर ली जाएंगी oath पर ली जाएंगी जहां पर वो deny करेगा कि उसके उपर लगे हुए charges पूरी तरीके से गलत है moving ahead और any person charge together with him at the same trial ठीक या फिर एक accused व्यक्ति है उसी के साथ जो है joinder of charges करके किसी दूसरे व्यक्ति का भी trial चला जा रहा है same cases में तो वह व्यक्ति भी आकर क्या कर सकते हैं competent witness बन सकते हैं ठीक है और provided that provided that पड़ो यहां से जो है आपके दो question और बनते हैं he shall not be called as a witness except upon his own request यह जब तक नहीं बुलाए जा सकते जब तक कि इनकी own request पर क्या ना किया जाए ओन यह जो है लिखित में ना दे हैं कि मुझे जो है witness बनकर आना है ठीक तो accused person के लिए 315 यह कहता है कि जब तक accused person चाहता है कि वह अपने case में witness बनके जाए तो वह जब तक नह नहीं कर देता कि वह जो है witness बनकर आना चाहता है दूसरा his failure to give the evidence shall not be made the subject to any comment by any parties or the court or give rise to any presumption against himself or any person charged together with same trial clear तो यह दोनों ही बाते आपको ध्यान रखने वाली है basically इस section से आपके तीन question बन जाती है 315 से तो इस question का उस सही answer है वो क्या है option number D is the correct answer कि अगर किसी भी person को जिसके उपर charges लगे हुए है crime को commit करने के और वो competent authority के सामने क्या witness बनके आना चाता है तो उसको बुलाया जा सकता है लेकिन उसके लिए उसको court में written permission देनी होती है clear लेकिन वो क्या अपने खिलाफ में गवाई नहीं देगा सोनम वो जो है अपने किसमें अपने defense में गवाई दे सकता है clear अप मतलब self harming statement नहीं देता लेकिन self serving statement देता रहता है self harming को self serving का मतलब क्या है self harming statement वो statement होते है जहां पर कोई भी व्यक्ति ऐसे statement दे रहा है जो उसके criminal case को उसी के against मे नहीं दे सकता लेकिन अपने defense करने के लिए as a witness बनकर वो court में आ सकता है लेकिन उससे पहले उसको court की written permission लेनी होती है ठीक तो self serving statement दिये जाते हैं 315 की जब भी कोई भी accused कैसे आ रहा है कोई भी accused जो है witness बनकर आ रहा है अपने ही case में या अपने ही trial में इतनी बात clear हुई तो यहाँ पर याद रखना कि accused person जिसके against trial चल रहा है या फिर जिसका joinder of trial चल रहा है तो उसके against भी जो उसका दूसरा व्यक्ति होगा वो भी as a witness आ सकता है लेकिन वो हमेशा कौन से statement नहीं देंगे self harming statement नहीं देंगे नहीं तो क्या होगा हमारे article 20 का violation हो जाएगा ठीक है इस वजय से self अपने defense में वो witness बनके आ रहे हैं option number D जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है किसी का कोई reply नहीं है पहले अब इतना बता दो 315 समझ में आया class start करने में daily पूछना पड़ता है कि जो पहला question कराया है वो समझ में आया है या नहीं आया है यार बताओगे नहीं तो फ जा दिया है अब 315 से related कोई भी question आयेगा तो गलत नहीं होना चाहिए अभी आये है तो मैं अभी आया हूँ clear है बहुत clear है clear है clear है सबको clear है ठीक है फटाफट से कर दो session को like और share अब आ गई सारे student आज मैंने time पर class शुरू करी है तो जो late लतीव बाले बच्चे है वो अभी अपने time पर आये उनको इससे मतलब नहीं है कि sir time पर है आज तो हमें भी time पर होना चाहिए हमारा तो अपना सिद्दान्त है section of CRPC provision for the free legal aid is made क्या कह रहा है कि CRPC के निमलिखित किस धारा में निशुल्क कानूनी सहायता का प्रावधान किया गया है 406 301 304 या फिर 306 free legal aid या फिर free legal aid for the persons किस में बताया गया है ये question आप से पूछा जा रहा है अब तो हिंदी वालों को पूरा clear दिख रहा होगा अब हिं बताये किस का पूछ रहा है निशुल्क कानूनी सहायता का प्रावधान CRPC मतलब हमारी दंड सहायता प्रक्रिया के किस धारा में किया गया है ठीक तो जब हम बात करते हैं free legal aid की तो हमें देखने को मिलता है कि इसका जो section number है वो है section number 304 और जब 304 का एक बर जरूर reading करेंगे क्योंकि यहां पर क्या क्या हमको बताया गया है that is the most important section for the JLO यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि 304 पर घुमा फिरा के 3-4 question बनते हैं जो आपको JLO में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे read करते है section 304 of criminal procedure court is provision providing for the free legal aid to the accused at state cost in certain cases अब देखो यहां पर 304 में क्या लिखा गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसके उपर किसी भी crime को करने के charges लगे हैं तो हम state के खर्चे पर उसका क्या करेंगे defense कराएंगे जिससे के उसका जो self defense का अधिकार है उसको मिल सके ऐसा नहीं हो सकता कि अगर किसी भी इनसान के पास पैसा नहीं है चाहे वो accused side हो चाहे व वो जो है अपने advocate को hire कर सकें तो वो जो है क्या कर सकते है advocate hire कर सकते है लेकिन अगर accused person जिसने crime किया है उसके पास इतने पैसे नहीं है कि उसका case कोई भी अधिवक्ता लड़ सके या किसी भी advocate को hire कर सके तो state government की responsibility है कि उसके बचाव के लिए क्या किया जाएगा एक अधिवक उसका representation करेगा दूसरी सबसे important बात कि अगर projection side है जिसके against में crime हुआ है उसके पास भी कोई अधिवक्ता नहीं है तो उसके against तो हमेशा जो है क्या state ही protection प्रोवाइड करती है लेकिन अगर वो व्यक्ति चाहे तो अपने लिए personal advocate को engage कर सकता है तो 304 ने बताया कि जिन भी लो पर पैसा नहीं है उनको भी जो है किसका advocate के द्वारा defense लेने का अधिकार होता है इसी वज़े से 300 सार CRPC हमको यह बताता है ठीक the high court of judicature of Bombay made certain rule as per section 304 regarding legal aid for the accused without representation before session court ठीक तो यहां पर क्या बताया गया है कि high court of Bombay नहीं बलके हमारे honorable Supreme Court of India ने कई बार जो है ruling दी है कि ऐसे लोग जो के accused हैं किसी भी crime के या फिर हमारे prosecution side से हैं उनको दोनों को ही क्या है legal aid लेने का free अधिकार है अगर उनके पास नहीं है पैसे तब भी उनका representation advocates के द्वारा ही court में कराया जाता है clear moving ahead come to the next question who can tender pardon to accomplish under section 306 of criminal procedure code दंड सरक्रिया दंड प्रक्रिया सहेता की धारा 306 के तैत अपराधी का कौन सा अपराधी को कौन चमा कर सकता है option a chief judicial magistrate only option b metropolitan magistrate only option c judicial magistrate first class option d all of the above हिंदी वाले दियान दे मुख्य नियायक magistrate metropolitan magistrate प्रथम स्रेडी magistrate या फिर सारे के सारे अब देखो यहाँ पर क्या पूछ रहा है tender of pardon to accomplish ठीक तो यहाँ पर हमें accomplish को क्या करना है pardon देना है तो किसके कौन से section में दिया जाएगा यह याद रखना 306 CRPC इसके बारे में बात करता है दूसरी सबसे बड़ी बात कि कौन eligible है कि किसी भी व्यक्ति को पाड़न दिया जा सकता है चमादान दिया जा सकता है अब यहाँ पर accomplish की बात हो यह पर 306 CRPC लिखा गया है कि जो भी accomplish होगा उसको क्या किये जाएगा 306 में हम पाड़न कर देंगे उसका punishment तो हमारा accomplish व्यक्ति कौन होगा इसका कोई मुझे बताएगा evidence में तो दिया गया है लेकिन आप कैसे इसको define कर सकते हैं कैसे इसको define कर सकते हैं कोई बता सकता है मुझे who is accomplished जल्दी देखते हैं कौन इसकी अच्छी definition लिखके बेजेगा अच्छा who is assistant client innocent guy good बाकी लोग जल्दी से यार एक word का meaning पूछा है नहीं बताओगे इतना भी नहीं पताओगे आज की class के लिए बताया था ना 327 तक पढ़के रखना किसी नहीं पढ़ा यह 306 पढ़ लिया लेकिन बस इतना पढ़ लिया कि जो हमारा tender of pardon to accomplish है वो 306 में दिया गया है पढ़के नहीं आया कोई भी चलो नहीं पढ़के आयो तो इसको या इसको answer करतो इस question का सही answer बताओ who can tender pardon to accomplish as per section 306 CRPC I am asking the question का सही answer बता दीजे चार ओप्शन है judicial magistrate, chief judicial magistrate, metropolitan magistrate, judicial magistrate, first class, all of the above this is the correct answer चलिए ठीक तो अगर हम बात करते हैं code of criminal procedure section 306 की तो आपको देखने को मिलेगा कि इसमें accomplished person को pardon देने की power क्या है किसी भी इंसान के पास court के पास होती है और वो court कौन-कौन से है पहला है chief judicial magistrate court, metropolitan magistrate court, judicial magistrate first class all of the above is the correct answer of this question option D इसका सही जवाब है आगे चलते है next question पर can a magistrate inspect any place of the commission of offense during the trial यहाँ पर क्या कह रहा है कोई भी magistrate inspect कर सकता है commission of किसी भी place को जहाँ पर commission of offense during the trial हुआ है ठीक क्या कोई magistrate मुकदमे के दौरान अपराज किये जाने वाले किसी भी इस्थान का निरिक्षण कर सकता है option A no magistrate cannot be a witness under section 310 CRPC no magistrate can a concern only in case of prosecution under section 300 CRPC yes the magistrate can inspect the proper appreciation of evidence under section 313 CRPC yes but the inspection will not be a part of office जल्दी से इसका answer करिए सब कुछ मैं बता दूँगा लेकिन इतने सारे कम से कम साथ स्टूडेंट मेरे साथ लाइब बैठे हुए और accomplish का मतलब नहीं पताया और मैंने कल ही बताया था कि 300 से लेकर 327 तक clearly पढ़के रखना और अगर आप उतना भी नहीं पढ़के आपाए हो तो फिर कैसे आपका exam qualify होने वाला है मैं तो बताई दूंगा मेरे को तो पताई है लेकिन आपने जब 306 पढ़ा तो 306 की heading ही याद करके आप लोगों ने इसको खतब बंद कर दिया section को इतना तो कम से कम सोचा होता कि इसमें accomplish है कौन जिसको हम pardon दे रहे है option number C is the correct answer of this question can a magistrate inspect any place of the commission of offense during the trial yes the magistrate can inspect for the proper appreciation of evidence under section 310 option C is the correct answer of this question ठीक जिसमें local investigation की बात की गई है 310 के 2 clause बहुत जादा important है और इनको जो है क्या करना इनको जो है detail में पढ़ लेना ठीक चलो आगे चलते हैं next question पर under this section of CRPC the court has power to summon any person as a witness at any stage of trial यहाँ पर क्या कह रहा है CRPC के किस सिदारा के तहत क्या नियाले के मुकदमे के किसी भी चरण में किसी भी व्यक्ति को गवा के रूप में बुलाने की शक्ती दी गई है 309 में 175 में 310 में या फिर 311 में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है ठीक है अब उस बारे में discussion नहीं होगा आंसर करिए इस question को यहाँ पर पूछा जा रहा है कि the person as a witness at any stage किसी भी व्यक्ति को चब trial चल रहा हो तो summons करके court बुला सकती है किसी भी stage में यह किस section में provide किया गया है ठीक तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अगर हम बात करते है किसकी section 311 of CRPC की धारा 311 की यहाँ पर बताए गया है कि अगर trial चल रहा है और trial से related किसी भी witness की requirement है किसको किसी भी witness की requirement है कोट को तो वो उस witness को कोट क्या कर सकती है summons भेज सकती है और summons भेज के किसी भी stage पर at any trial that that is the main important कि any at stage of trial मतलब किसी भी stage के जो है दौरान उसको बुलाया जा सकता है option number D is the correct answer of this question read the section 311 of CRPC यह बहुत important है power to summon material witness और examination of person present ठीक यहाँ पर क्या कह रहा है कि वो सारे लोगों को material summons भेज कर बुलाया जा सकता है जो कि witness है या जिन परसोनों का examination कराया जाना है कोट में तो यह power quote को कहां दी गई है 311 CRPC में provide की गई है क्या कहता है any person may यहाँ पर कह रहा है may word का इस्तमाल किया है तो court की यह power है ठीक either they are using that और इसको वो जो है क्या either they are not using that ठीक तो यह इनका क्या है description है quote के लिए may word का इस्तमाल हुआ है मतलब court चाहे तो बुलाए नहीं चाहे तो नहीं बुलाए shell word का استعمال यहाँ पर नहीं किया गया है ठीक any court में at any stage of any inquiry trial ठीक और other proceeding यहाँ पर क्या कह रहा है कि चाहे हमारा judicial magistrate क्या कर रहा है inquiry कर रहा है inquiry के time पर या फिर इसके बाद जब उसने charge framing कर दी है तो charge framing से start हो जाती है किसकी trial की proceeding ठीक तो trial की proceeding पर या फिर inquiry के proceeding पर जब खुद से judicial mind apply करके inquiry कर रहा है इसके पहले क्या होता है पुलिस report submit होती है 173 के तहत जहाँ पर पुलिस अपने investigation report यहाँ पर FIR होती है इसके बाद investigation start करती है तो investigation के बाद या तो वो अपनी final report submit करेंगे या closer report submit करेंगे उसके बाद यहाँ पर judicial magistrate judicial mind apply करना जैसे ही शुरू करते हैं और charge framing तक ठिक कहां तक charge framing तक आपको देखने को मिलेगा पूरी तरीके से कि इसमें आपको क्या किया जाएगा इसमें आपको magistrate के द्वारा inquiry की जाएगी तो magistrate साब यहाँ पर आपसे क्या कहना चारे है यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो आपके judicial magistrate inquiry कर रहे है या फिर trial conduct कर रहे है उस समय अगर उनको जरूत है किसी भी व्यक्ति की जहाँ पर उनको लगता है कि वो as a witness या फिर witness को सम्मन करेंगे या फिर किसी भी व्यक्ति को जो उस case से related है यहाँ पर इन person आने के लिए बोलेंगे दो not summoned as a witness और recall और re-examine any person already examine और यहाँ पर बताया गया है कि वो जो है क्या कर सकते हैं वो किसी भी ऐसे व्यक्ति को जिनको पहले से examine किया गया है उनको भी call कर सकते हैं या फिर जो है उनके भी call की जा सकती है कोई भी restriction इस पर नहीं है सम्मच बेजा जा सकता है and the court shall summon and examine recall re-examine any such person if his evidence appears to be essential for the just decision of the case और यहाँ पर क्या बताया last paragraph में बता दिया है जो बात मैंने अभी आपको बताई कि अगर ऐसा लगता है court को कि किसी व्यक्ति का examination पहले ही हो चुका है re-examination पहले ही हो चुका है लेकिन court को trial को complete करने के लिए किसी व्यक्ति के partyों के साथ justice करने के लिए अगर उनको दुबारा लाने की जरूत पड़ती है तो वो क्या कर सकते हैं वो जो है उनको दुबारा से summons भेज कर 311 के according court में या तो in person आने को बोल सकते हैं या फिर जो भी witnesses हैं उनको भी in person आने को बोल सकते हैं clear हुई इतनी बात clear हुई इतनी बात 311 समझ में आ गया जल्दी बताईए हा ना ठीक आ गया 311 समझ में 311 समझ आया के नहीं आया आ गया तो 311 में judicial magistrate जो भी try कर रहा है matter को उसके पास power है के वो क्या करेगा inquiry के समय investigation के समय पूरी तरीके से जो है किसी भी व्यक्ति को जो के हमारा witness है उसको बुला सकता है या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको court deemed fit समझे दुबारा से बुला सकता है और re-examination और examination कर सकता है तो option D सही जबाब है next question पर आईए under section 313 of CRPC the statement of the accused has to be taken by the court CRPC की धारा 313 के तहद नियाले द्वारा अभिविक्त के बयान लिया जाना है ठीक on oath not on oath either on oath और without oath as per the description of the court option D either on oath or without oath as per the discretion depends upon the weather the case is summons or the warrant trial अब यहाँ पर पूछ क्या रहा है कि as per section 303 अगर किसी भी accused person के statement लिये गए है ठीक statement लिये गए है तो उनको oath पर लेना जरूरी है या फिर oath पर लेना जरूरी नहीं है या फिर जब court चाहे तो oath पर ले ले या फिर नहीं ले ले अब देखो accused person के statement की बात हो रही है 311 में हम जो है witnesses को call कर रहे है court को power दे दी 313 क्या कह रहा है accused persons को हमें बुलाना है और उनके जो है क्या करने है उनके बयानों को दर्च करना है तो क्या वो जो है सपत पत्र पर लिए जाएंगे on oath लिए जाएंगे या फिर not an oath लिए जाएंगे किसकी बात कर रहा है 313 313 की बात हो रही है तो यहाँ पर यह statement कैसे लिए जाएंगे यह statement हमारे oath पर नहीं लिए जाएंगे कोई भी पढ़कर नहीं आया 313 के जो statement है 313 के जो statement है कभी जो है accused person से on oath नहीं लिए जाते clear on oath on oath नहीं लिए जाते हैं ठीक तो option number B सही जवाब होगा सही बताना कितने लोगों ने आज की class के लिए यह सारे important sections पढ़े थे कितने लोग पढ़के आये हैं आज एक बार hands raise करें please that is the most important area of CRPC जैसे 154 से 175 पढ़ाया है 41 से 60 पढ़ाया है और 300 से 327 ता question आते ही आते हैं हलके में ले रहे हैं सारे लोग इस area को आरे important important तो पढ़ा दिया last का CRPC तो बेकार 366, 312, 366 300 से लेका 327 इसके बाद 366 उसके आगे के सारे 371 तक के provision उसके बाद आपका आजाएगा सीधे 395 पढ़ाया रिवीजन अपील रेफरेंस वाला area वहां से उसके बाद 412, 413 उसके बाद आपका बेल का provision इस्टार्ट होगा तो यहां से अभी भहुत सारे question बनते हैं ये वाला area most important है भाई जेलो वाले बच्चे अगर नहीं बढ़ाये तो आज क्लास को करने के बार पढ़ लेना ठीक है चलो next question पर आजाओ B is the correct answer आगे चलते हैं next question पर an accused person may be a competent witness in his own defense under the code of criminal procedure 1973 in section 312 313, 315, 316 दंड प्रक्रिया सहेता के तहत आरोपी एक व्यक्ति अपने बचाव के समक्च गवा बन सकता है 312, 313, 315, 316 एक भी बच्चा इसका गलत आंसर ना करे अभी मैंने पूरा डिटेल में इस concept को आपको समझाया है accused person अपने लिए competent witness है और writing में लिखकर अगर code को देता है तो अपने self-serving statement के लिए क्या कर सकता है वो पूरी तरीके से आकर गवाही दे सकता है ये कौन सा section था 315 of CRPC detail discussion कर चुके हैं C सही जवाब है moving ahead next question पर आईए when the charge was framed results in of the accused discharge of the accused release only या फिर case filed only option A यहाँ पर अपरादिक मामले में जब तक आरोप तै किया गया हो सहे ता कि प्रावधानों के तैत अपराद का सम्मंस होता है जिसके परणाम से रूप आरोपी को बरी करना अभिवक्त का निर्वाहन केबल रिलीज केबल मामला दर्ज किया गया बताई यह फटापट इसका जो है सही आंसर क्या होने वाला है कमपाउंडिंग अफ ओफेंस अंडर दी प्रोवीजन ओफ क्रिमिलल प्रॉसीजर कोड 1973 डिस्चार्ज आफ एक्ट बानते हैं कमपाउंडिंग को देखा रखिये चलो यह बताना कमपाउंडिंग देखा रखिये compounding of offenses CRPC के कहां पर provide किया गया है इतनी सी चीज़ बता दो very good compounding of offenses का जो section है वो कौन सा है हमारा section 320 section 320 में यहां पर हमको बहुत सारी important चीज़े हैं जो जाननी है अभी समझ लो पूरा 320 समझा दूँगा 320 क्या कहता है कि जितने भी offenses है हमारे उनकी एक exhaustive list exhaustive list समझते हो ऐसी list के अगर हमें completely सारे offenses की list बना कर दे दी जाए और उसमें लिख दिया जाए कि यह sections जो है क्या है यह offenses हमारे इसमें दिये गए हैं उन्हें की compounding की जा सकती है compounding मतलब एक तरह से दोनों पार्टियां क्या कर रही है compromise कर रही है जो हमारा offender है या फिर जो हमारी prosecution है दोनों ही मिलके आपस में क्या कर रहे हैं आपस में अपने matter को सुल्टा रहे हैं compromise करके तो अगर हमने compromise ही कर लिया किसी भी चीज़ पर तो उस व्यक्तिका क्या किया जाएगा उस व्यक्तिका जो है equitable माना जाता है और ये सिर्फ और सिर्फ 320 CRPC में बताया गया है और 320 CRPC के अलावा कहीं और CRPC के जो है क्या compounding की बात नहीं की गई है अगर ऐसा कोई offense है जो कि 320 CRPC में नहीं लिखा गया है उस offense की compounding code of criminal procedure में allow नहीं की जाएगी ठीक तो दूसरी सबसे important बात क्या रखनी है दूसरी सबसे important बात ये याद रखनी है कि जो आपके compounding होती है ये जो है क्या है एक तरह से compromise है और इसमें क्या होता है equitable किया जाता है किसी व्यक्ति को ROP को बरी किया जाता है ठीक तो option A इसका जो है क्या होगा option A is the correct answer clause number 8 को ध्यान से पढ़िए the composition of an offense under this section shall have effect an acquittal of the accused with whom the offense has been compounded ठीक जिस भी व्यक्ति के अब देखो यहाँ पर हो गया रहा है जिस भी व्यक्ति के ऊपर ठीक है एक सपोस करिए Mr. A इनने जो है क्या है offense किया है तो यह victim हो गई यह prosecution side हो गई और यह accused side हो गई अब accused इन से कहता है कि भाई मेरे उपर जो criminal trial किया है उसका मैं composition कराना चाहता हूँ अब composition कराने के लिए क्या होगा composition कराने के लिए पहले यह देखा जाएगा कि यह matter जो है 320 CRPC में fall कर रहा है या नहीं अगर 320 CRPC में fall नहीं कर रहा है तो इसकी composition quote अलाओ नहीं करेगा और अगर fall कर रहा है तो इन दोनों में क्या किया जाएगा settlement कराया जाएगा compromise कराया जाएगा और इनका criminal trial जो है begin नहीं होगा मतलब criminal trial start नहीं होगा इसी वज़े से आपको यहां पर 8th clause में बताये गया है कि जो इसका effect है वो acquittal माना जाता है और यही most important question है हमारे JLO वाले सारे students के लिए याद रखिएगा clear इतनी बात clear हो गई composition किस में 320 में और इसके अलाबा किसी भी चीज़ की compounding नहीं की जाएगी ठीक moving ahead next question when the person competent to compound an offense under 320 of CRPC is died then क्या कह रहा है कि अगर जब व्यक्ति किसी भी अपरात का समन करने के समक्षधारा 320 CRPC का मर चुका है तो ऐसे व्यक्ति जो कि compounding करने के लिए क्या थे eligible थे तो eligible होने के बाद में उनका क्या हुआ उनका पूरी तरीके से क्या कर दिया गया पूरी तरीके से जो है उनका जब trial start किया गया तो वो मर गए तो उनके basis पर कौन जो है उसकी compounding कर सकता है कोई कर सकता है या नहीं कर सकता है can offense compounded at any stage विटा stages पर मैं बताता हूँ कैसे होता है मैं बताता हूँ इसमें एक देखो एक्विटल का concept यहां पर कैसे आया इस चीज को समझाता हूँ पहले इस question को हम फटाफट से complete कर लेते हैं ठीक दो concept आपको CRPC में देखने को मिलते हैं एक तो होता है 320 का ठीक और उससे पहले हमें देखने को मिलता है कि एक discharge होता है discharge का मतलब क्या होता है और equitable का मतलब क्या होता है दोनों ही अलग-अलग stage है CRPC की और इन दोनों को ही आपको समझना है ठीक है अब मैं पहले इस question को बता दीजे फटाफट से कि अगर ऐसा व्यक्ति जो कि हमारा 320 के according compounding of offenses करने के लिए पूरी तरीके से eligible है तो ऐसे व्यक्तियों the offense with the consent of court जो भी legal ऐसे व्यक्ति जो के कानूनिक प्रतिय न्याय समिति के अपरात को कम कर सकता है मतलब जो हमारे जो legal representative है किसी भी disease व्यक्ति के जिसके offense की compounding होनी है ऐसे सारे लोगों को court की consent के बाद में क्या किया जाएगा court consent दे देगी तो उनका जो है पूरी तरीके से क्या होगा पूरी तरीके से compounding करके उनको acquit कर दिया जाएगा let's come to the next point next point को समझने से पहले आप एक चीर यहाँ पर समझिए कि क्या मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ देगो discharge की stage कब आएगी और हमारे किसकी discharge के साथ साथ हमारे एक्विटल की stage कब आएगी ठीक बहुत फोकस्ड हो के इस चीज को समझना ठीक important है ध्यान से कोई बताएगा नहीं बता दे रहा हूँ लेके ना आज आपको ठीक है क्रिमिनल ट्राइल का stage पता है FIR से लेके तीन stage में काम चलता है अब देखो क्या हुआ FIR हुई उसके बाद investigation हुई investigation होने के बाद में चार सीट चार सीट सम्मिट की गई चार सीट सम्मिट करने के बाद में judicial magistrate ने अपना mind apply करना शुरू किया judicial magistrate ने जैसे ही mind apply करके जो है अपने सारी inquiry करी यह investigation की stage होगी बिटा यह inquiry की stage होगी ठीक है inquiry की stage होगी और जैसे ही उन्होंने framing of charges कर दी charge को frame कर दिया कि हाँ बाई इस जो है charge frame कर दिये गए है और जैसे ही charge framing होगी तो यहीं से तो charge framing की जो stage आएगी ना वो तीसरी stage trial में आएगी is it clear इतनी चीज़ें आपको पता है इतनी चीज़ें आपको पता है अब यहाँ पर दो बाते हैं हाँ ना मैं कोई जवाब देगा कोई सुन रहा है या नहीं सुन रहा है सुन रहे है ना ठीक अब यहाँ पर समझेगा मैं क्या कहाँ पर ले जाना चारूं दो चीज़ें होंगी दो चीज़ें कैसे होंगी चार सीट सम्मिट की गई है किसके द्वारा पुलिस के द्वारा ठीक पुलिस ओफीसर या फिर इन्वेस्टिगेशन ओफीसर इनके अकॉर्डिंग इनको ऐसा लगता है कि भाई क्रिमिनल केस बनता है तो इन्हों ने जो है अपनी एफ आर फाइनल रिपोर्ट सम्मिट कर लेकिन उसके बाद judicial magistrate ने इसकी क्या की अपने आपसे inquiry की और judicial magistrate inquiry में ये बाते हैं कि इस व्यक्ति के ऊपर ऐसे कोई भी charges नहीं लगे हुए हैं ऐसा कोई भी strong evidence नहीं है जिस पर criminal case किया जा सके जिस पर criminal case करके उसका trial चलाया जा सके ठीक तो जब judicial magistrate के पास sufficient ground ही नहीं है उस व्यक्ति के ऊपर charge framing वाली stage पर इस matter को ले जाने के लिए तो judicial magistrate यहीं पर क्या कर देंगे यहीं पर एक order पास कर देते हैं कि there is no sufficient ground to conduct the trial of the above matter या फिर the same matter तो यहां पर charge frame ही नहीं हुआ उसी से पहले judicial magistrate ने जो भी police report आई थी या final report आई थी उसके basis पर यह declare कर दिया कि भाई charge frame नहीं हुआ तो criminal trial हमारा start ही नहीं हुआ तो अगर ऐसी कोई situation है जहां पर closer report के basis पर या फिर जो है final report के basis पर judicial magistrate ने inquiry करके ही यह पता लगा लिया कि इस पर case नहीं बनता है तो उस चीज को हम क्या बोलते हैं उस चीज को जो है अगर उस चीज पर यहां पर case को बंद कर दि discharge माना जाएगा ठीक इस stage से पहले अगर charge frame नहीं हो पा रहे हैं तो यहां पर accused को रहा किया गया है जो भी allegations उसके उपर लगाए गए थे उसके evidences नहीं मिले हैं तो इसको क्या बोलेंगे इस stage को हम जो है discharge बोलेंगे लेकिन दूसरी stage क्या है दूसरी stage यह है कि inquiry करने के बाद judicial magistrate fully satisfy है कि इस व्यक्ति के ऊपर क्या किया जाएगा इस व्यक्ति के ऊपर charge framing की जाएगी और trial को run किया जाएगा ठीक तो charge framing इस stage पर की जाती है और यहां पर जैसे ही charge framing start होती है उसके बाद trial जो है run करने लगता है और trial run करने के बीच में charge framing होने के बीच में party any stage trial start होने के ब composition कर सकती है या फिर compromise कर सकती है या फिर settlement कर सकती है और जैसे ही 320 में लिखे हुए सारे offenses का party trial के बीच में क्या कर रही है trial के बीच में जा करके compromise कर रही है ठीक तो जब charge frame हो गया है चार्ज frame के बाद parties ने trial के दोरान हमारा compromise किया है as per section 320 के respect में तब हम उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं तब हम बोलते हैं कि उस व्यक्ति का acquittal किया गया है क्या किया गया है acquittal किया गया है clear तो यहां पर दो चीज मैंने आपको समझा दी कि अगर charge framing के ground नहीं बन रहे है और inquiry की stage पर ही judicial magistrate कोई भी matter को trial तक नहीं पहुचा पा रहे है तो उस से पहले charge framing से पहले ही matter रफा रफा हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे discharge बोलेंगे लेकिन compounding of offenses जब होगी जब trial run हो जाएगा और during the trial parties compromise कर रही है इसी वज़े से यहां पर 320 में आपको acquittal word लिखा गया है 8th clause में इस इट clear तो यह फर्क होता है discharge में और हमारे किस में acquittal में ठीक समझ आ गया समझ आ गया acquittal और discharge का मतलब आज clear हो गया होगा बहुत से लोगों को यह चीज़े नहीं पता होती है यह minute minute चीज़े हैं CRPC को अगर आप इन सारे concept को नहीं समझ पाओगे तो CRPC को 10 बार bare act से पढ़ लेना 10 बार किसी भी किताब से पढ़ लेना कभी भी समझ में नहीं आएगी literally बोल रहा हूँ नहीं समझ में आएगी और जब मैं आपको paid classes में CRPC पढ़ाता हूँ न तो ऐसे typical जो हमारे differences होते है या फिर जो typical points होते है जहां पर हमें समझने की जरुवत है ठीक वह ऐसे चुटकियों मैं याद करा देता हूँ कि आपको मतलब वह next level चीजें है interview का question है ये बिहार judiciary में राजस्थान judiciary में पूछा गया था what is difference between acquittal and discharge thank you मेरा समझाया हुए समझ में आता है JLO में result ला कर देना है ठीक है इतना सा इस diagram से हम समझ सकते हैं कि what is acquittal and what is discharge ठीक है मजा आया गुस्सा बहुत आ रही थी मुझे session start किया था अकंपलिस का मतलब नहीं पढ़ा है evidence में पढ़ लेना और general dictionary से देखना आकंपलिस होता कोन है दी law officer का comment है आप से पूछते पूछते बहुत देर हो गई अब आप तक पहुंचते पहुंचते काफी देर हो गई अब आपके recorded lecture देख रहे हैं प्लीज बता दीजिए CPC की start class start कप से होगी Monday and Tuesday 13th and 14th class मतलब second last और last class जो है CRPC की होनी है उसके बाद में आपका awareness day से मैं CPC start कर दूँगा और awareness day को हो जाएगी हमारी कितनी 12 तारीक 12 तारीक से लेकर के 25 तारीक तक लगभग 12 घंटे में मैं आपको CPC जैसे CRPC और Constitution कराया वैसे ही कराऊँगा और फिर हम 25 से लेकर 5 तारीक तक evidence करेंगे 10 घंटे में और उसके बाद limitation drafting जो रह ठीक है चलो यही रहेगा CPC का जैसे CRPC को उंग्लियों पर करा दिया है ना Constitution को उंग्लियों पर याद करा दिया है ऐसे ही क्या कराएंगे ऐसे ही आपको CPC उंग्लियों पर ही याद कराएंगे ठीक चलो फटापट से session को like कर दो और next question पर आ जाओ अब rapid fire round शुरू हो रहा है बहुत ही अच्छी तरीके से अक्विटल और discharge समझा दिया है ठीक moving ahead next question पर आईए तो इसका जो है option जो है सी सही answer हो जाएगा ठीक है लीगल जब कोई भी व्यक्ति जिसकी death हो चुकी है जो 320 में compounding करने के लिए पूरी तरीके से क्या था पूरी तरीके से eligible था competent था तो उस व्यक्ति के बहाफ पर जो उसक जो है पहले court से permission लेनी होगी अगर court allow करेगा तभी legal representative पूरी तरीके से section 320 के अंदर compounding of offenses कर पाएंगे जब उनके जो है जिस व्यक्ति के against crime हुआ था उसकी death अकर हो चुकी है तब clear चलिए next question पर आईए और इसके लिए आपको क्या पढ़ना है इसके लिए आपको clause 4 320 का clause 4 का sub clause A और B एक बार अपने आपसे read कर देना है moving ahead the offense which can be compounded are provided अंदर बता दीजे first schedule, second schedule, 320, 321 जे अपरादों को समन किया जा सकता है when नीचे दिये गए है CRPC के अनुसूची पहली अनुसूची दूसरी 320 या फिर 331, 321 CPC के order करवा दीजेगा उसमें problem होती है करा दूँगा tension मतलो सारे orders करा दूँगा बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और आपके 75 जो JLO के question आएंगे ना CPC से उसको आप बहुती easily solve कर पाऊगे ठीक है चलो यहाँ पर क्या कह रहा है यहाँ पर आपसे compounding of offense गलत नहीं आए किसी का answer 320 CRPC के लावा किसी भी section में या schedule में हमको नहीं बताया गया है कि किन किन offenses की compounding की जा सकती है moving ahead next class पर आईए for the purpose of inquiring or trying offense the criminal court shall deemed to be a open court but even a court in criminal cases are not treated as a open court under which one of the following section of CRPC ठीक तो यहाँ पर क्या गह रहा है कि आपको open court का concept कहाँ पर provide किया गया है यह चीज़ पूछी जा रही है ठीक criminal trial के लिए जितने भी court सौंगे वो open court की तरह काम करेंगे हम उनको open court की तरह treat करेंगे इसका मतलब जो है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा question की book advocate राकेश जी इन questions की कोई भी book नहीं है यह various sections को पढ़के बनाए गई question है इसके pdf आपको कहाँ मिलेंगे इसके pdf आपको पूरी तरीके से मिल जाएंगे मेरे telegram गुरूप पर और मेरा telegram गुरूप क्या है देखनी रहा है यहाँ लिखता हूँ ए पी यू रवी ए अपूर्व शर्मा ओफिशल यहाँ पर से आप यह सारे question मुझसे प्राप्त कर सकते हैं clear तो यहाँ पर क्या कह रहा है open quote किस में लिखा गया है 327 of CRPC में यह चीज हमको बताई गई है option A is the correct answer of this question moving ahead next question section which section of CRPC authorizes the public prosecutor to withdraw the prosecution CRPC की कौन सी धारा लोक अभियोजक को अभियोजन वापस लेने के लिए अधिकरित करता है 304, 321, 313 या फिर 323 ठीक public prosecutor to withdraw the prosecution is given under which section of CRPC it is given under section 321 of CRPC B is the correct answer read करते हैं as per section 321 CRPC enables the public prosecutor और assistant public prosecutor in charge of case to withdraw from the prosecution with the consent of the court ठीक तो अगर किसी भी व्यक्ति को क्या करना है विड्ड्रॉल करना है तो यह किसका अधिकार है यह PP का और assistant PP का अधिकार होगा कि वो चाहें तो court की consent के साथ यह याद रखेगा यह भी question पूछ लिया जाता है court की consent के साथ किसी भी matter को withdraw कर सकते हैं and it is provided under section 321 of CRPC यही तीन question जो है हमें JLO में 321 से पूछे जा सकते हैं clear चलिए आगे चलते हैं next question पर who amongst the following may withdraw prosecution of any person at any time before the judgment is pronounced क्या कह रहा है निम लिखित में से कौन सा फैसला सुनाया जाने के लिए किसी भी समय एक व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा बापस ले सकता है तो यहाँ पर कौन बापस लेगा public prosecutor वापस लेगा that is answer number B is the correct answer याद रखना assistant public prosecutor public prosecutor with the consent of court कभी भी before the pronouncement of judgment ठीक याद कर लो 4 point ठीक है यहाँ पर याद करो लिखो मेरे साथ लिखते जाओ end to end लिखो इसके respect में क्या क्या question आएंगे withdrawal withdrawal कहाँ पर है 321 में कौन करेगा public prosecutor APP with the consent of तीसरा point लिखो with the consent of court चौथा पॉइंट लिखो before the pronouncement of pronouncement of judgment ठीक या फिर और इसमें और लगा के लिख लो या फिर या फिर अप्र लिज़डों these are 5 questions which are regularly asked in various judicial services, APO, APP exams, that is why section 321 of CRPC is most important, ये 5 questions आपको आने ही चाहिए, ठीक, MCQ book बता दीजिए, जो भी MCQ की किताब आपको पूरी तरीके से समझ आती हो, जहां पर आपके state के सबसे ज़्यादा questions आते हो, वो MCQ की किताब आपको लेनी चाहिए, किसी भी teacher के बताये जाने पर हम उस किताब को नहीं लें, हमेशा मैं एक ही चीज़ इस्टूडेंट से पूछता हूँ, इस्टूडेंटों के बहुत personal message आते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़े मुझसे पूछने की कोशिश करते हैं, सर कौन सी किताब ले लूँ, law के लिए, bear act sufficient है, क्या sufficient है, bear act is more than sufficient to crack any judicial services exam, और उसके बाद means के perspective से, अगर concept जहाँ जहाँ समझ में नहीं आया है, वहाँ वहाँ आप refer कर लीजिए, दूसरी सबसे important बात, अगर बुक की बात अगर आप मुझसे पूछो, कि सर कौन सी बुक लेनी चाहिए, मेरे को न, मुल्ला बहुत पसंद आती है, हिंदू और मुसलिम लोगी, लेकिन मुल्ला से हरे एक आदमी नहीं पढ़ सकता, और सारे लोग यही कहते हैं, कि हिंदू, मुसलिम लोग पढ़ना है न, तो दूसरी किताबे ले लो, पोला को और मुला को मत पढ़ो, बहुत ही critical concept बताएं उन्होंने, ठीक, जहां-जहां conflict है, उन पर बहुत अच्छा justification दिया है, जो कि हमारे चुडिश्री के point of view से कभी important नहीं है, तो वो सारी चीजें, आपको कभी किसी से पूछनी नहीं चाहिए, अपने law वाली किताब, जहां भी आपका law book center है, वहां जाओ, कोई कित पहली किताब के 2-3 पढ़ने पढ़ो, दूसरी के 2-3 पढ़ो, तीसरी के 2-3 पढ़ो, चोथी के 2-3 पढ़ो, पांचवी के 2-3 पढ़ो, इतना भी नहीं आ रहा ना, इतना भी नहीं कर पा रहे हो, तो जो भी आपका Indian penal code का सबसे important topic है, और जो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आया है, उसी topic को जाके खोल के देखो, और उसको देखो कि उस पे आप समझ पा रहे हो, या नहीं समझ पा रहे हो, और जिस book का सबसे ज़्यादा simplest way लगता हो, उस book को खरीद कर ले आओ, और उसी से करना start कर दो, इतनी typical book ले लेंगे, जो समझ में ही नहीं आएगी, जिसको समझने में 10 बार read करना पड़ेगा, तो उस book से पढ़ने से कोई फाइदा नहीं होगा, practice के लिए MCQ की कोई भी किताब ले लो, कोई भी किताब, MCQ practices ही तो करनी है, कोई भी किताब, सब में एक ही तरह के MCQs होते हैं, हर topic wise बिल रहे हैं, तो वो ले लो, और ऐसी किता आपके ऊपर कोई question मत पूछा करो, जो समझ में आ रही हो, जिसकी language, जिस writer की समझ सकते हो, वो writer की करीद के पड़ाई सुरू करो, ठीक है, चलिए, next question पर आ जाते है, who can withdraw a case from public, from prosecution under section 321, एक same repeated question है, कौन कौन कर सकता है, public prosecutor in charge of the case with the permission of court, option B is the correct answer, आज हम discussion करने वाले हैं, JLO की class number 13 पर, और अब हम JLO के लगभग, लगभग 330 तक important questions discuss कर चुके हैं, और आज का जो session होने वाला है, वो हमारा होने वाला है, 330 से आगे continue करेंगे, और लगभग section 400 तक detailed discussion करेंगे, आज हम जो है lecture number, class number 13 पर हैं, जहाँ पर CRPC के most important provisions को discuss करने वाले ह हमने लगभग complete कर लिया था, और आज इसके continuation में हम 330 से start करने वाले हैं, और इसका continuation हम आज 374 अपील से पहले के सारे provisions पर बनने वाले सारे चीजों को discuss करने वाले हैं, let's start with the class, पहला question, आज हमारा जो सबसे important question है, वो है, under which provision of the code of criminal procedure, may the court order payment of compensation, यहाँ पर क्या कह रहा है, code of criminal procedure 1973 के according किस court के पास power है, किस section में कि वो जो है क्या कर सकती है, compensation को order कर सकती है, दंद प्रक्रिया सहेता के किस प्रावदान के तहत नियाले मुआबजे के भोगतान का आदेश दे सकता है, 344, 340, 361 या फिर 357, बताइए फटाफटे कि बहुत ही important section है, हमारा एक 357 CRPC, 357 CRPC में हमको क्या बताया गया है, हमको बताया गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है, जिसको compensation की requirement है, जिसके साथ, जिसके against में कोई crime commit हुआ है, तो courts की ये responsibility है, कि जिस court के सामने trial चल रहा होगा, ठीक, suppose करिए किसी भी criminal trial को judicial minister first class के सामने लिया गया है, तो judicial minister first class, दूसरी सबसे important बात कि वो हमारा अगर उसकी appeal की जाती है, उसके उपर वाले court में, तो appellate court या फिर उसका revision किया जाता है, ठीक, revision किया जाता है, तो revision court में भी क्या, revision court के पास भी ये power है, कि वो as per 357, अगर trial court ने किसी भी व्यक्ति को compensation allot नहीं किया है, तो ये दोनों court भी जो है, compensation को allot कर स करते हैं, clear, तो यहाँ पर आपको इसका जो answer दिखेगा, वो दिखेगा section 357, clear, सारे लोग पढ़के आएं, आज ऐसा लग रहा है, option number D is the correct answer of this question, 357 is the correct answer, एक बर 357 को read करेंगे, section 357 of court of criminal procedure provides that a trial when passing judgment may order the whole or any part of the fine recovered to be utilized inter alia for the payment of compensation to a person who have suffered any injury due to the act of the convict, अब यहाँ पर क्या गह रहा है, देखो 357 का main basic motive क्या है, 357 का basic motive जो आप से कई बार question पूछा जाता है, सबसे पहले तो इसकी heading से आप से question पूछ लिए जाएगा, कि 356 की heading क्या है, ठीक, तो यह चीज एक आपके लिए, prelims के लिए बहुत ज़्यादा important है, JLO वाले ध्यान रखेंगे, यह वाला section बहुत ज़्यादा important है, और इसमें बताया गया है, कि अगर कोई भी trial चल रहा है, किसी भी trial court में, देखो word trial court यूज किया है, लेकिन जब हम इसका literal interpretation निकालते हैं, literal interpretation में हमें देखने को मिलता है, कि जो हमारे trial court के अलाबा, अगर appell at court है, मतल गिया गया है, जिसने offense किया था, और उस convicted व्यक्ति के act से, मतलब उस convicted व्यक्ति के crime करने से, दूसरी party जो हमारी victim है, prosecution side है, उसको कोई भी loss हुआ है, तो वहाँ पर हम compensation pay करने के लिए कह सकते हैं, clear हुई इतनी बात, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि जो option D है, इ 357 में यहाँ पर बहुत सारी चीज़े आपके लिए important है, इस पूरे section में से, clear, इसके बाद आपका 357A, 357B और 357C, यह तीन जो important provision है, इसके, इसकी जो headings है, वो आप याद कर लीजेगा, कई बार आपको क्या है, कई बार जो है, यहाँ पर headings आप से हमेशा पूछी जाती है, clear, headings भी आप से क्या पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा बार आपको देखने को मिलता है, के headings भी आप से पूछी जाती है, clear, चलिए, एक second, यह क्या, तो 357 के सारे provisions क्या है, 357 के सारे provisions हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है, exam point of view से, और 357A, B, C भी हमसे जो है, JLO में पूछा जाएगा, इन चार सेक्षन से ही आपको तीन से चार question देखने को मिलेंगे, clear हुआ इतनी बात, ठीक है, CRPC इतना जितना मैंने समझाया, उतना समझ में आया है आप लोगों को या नहीं, CRPC की दो classes और हैं, कलकी और परसों की, उसके बाद CRPC हमारा पूरी तरीके से complete हो जाएगा, और हम code of criminal procedure को constitution की तरह complete कर चुगे होंगे, इसका अगला subject कौन सा होने वाला है, इसका अगला subject हमारा होने वाला है, CPC 1908, CPC 1908 को constitution और जैसे हमने क्या कहते हैं, हमारा CRPC किया है, उसी तरीके से हम detailed discussion के साथ पढ़ने वाले हैं, clear, तो 357, 357 A, 357, 357 A, B, और C, ये तीनों ही आपको क्या करने है, बेर एक्ट से क्या करने है, याद करने है, clear, श्रीमी में की class नहीं होगी, एक बात को अगर बता दिया जाता है, तो don't ask again and again, ठीक, अगर YouTube चैनल पर आप लोगों ने देखा होगा, कि श्रीमी में की class होनी है या नहीं होनी, मैंने आपको disclaimer Saturday को ही दिया था, Saturday वाली class में आपको क्या बताया था, कि Monday को मेरी 6 बजे से other engagements हैं, तो मैं Monday की class को सिर्फ क्या करूँगा, प्री पॉंड करूँगा, जहां पर मैं आपको 5 बजे से लेकर 6 बजे तक class लूँगा, और जो मेरी timings हैं, वो 6 बजे से 7 बजे तक वहाँ पर श्री Saturday IQ Judiciary के channel पर देखोगे, तो वहाँ पर भी आपको जो है, दिख रहा होगा, ठीक, बार वार एक ही चीज करते हैं, बार वार एक ही चीज पूछते हैं, एक ही चीज को repeat करते हैं, हर एक बच्चे को अलग अलग बताना मुश्किल होता है, आप लोग ये भी समझा करो, ठीक, और मैंने ये disclaimer और ये सारी information अपने telegram group पर जब आप लोगों को दे दी थी, तो आप लोगों को at least एक बार मेरी class को join करने से पहले, पता भी होगा, कि अगर आप channel पर देखते तो वहाँ पर आपको देख जाता, ये हमारे JLO की class चल रही है, और अगर इसी के आप live event में तो class ना होने वाली कोई बात नहीं है, और ये चीज मैं आपको 2-3 दिन से लगातार बता रहा हूं कि 2 दिन इस week में मेरी classes जो है आपको Monday के दिन और Wednesday के दिन 5-6 बजे देखने को मिलेगी, लेकिन बारवार एक ही चीज को repeat करना, class पर focus नहीं करना, that is very bad habit, moving ahead, next question पर आईए, recently in which one of the following case the Supreme Court has given direction for the medical treatment of the victim of acid attack, ठीक, हाल में निमलिखित मैं से किसे बाबले में सुप्रीम कोड ने acid हमले के पीडित के चिकित तक उपचार के निर्देश दिये है, option A, state of MP versus मदनलाल, option B, लक्षमी versus Union of India, option C, जगदार सिंग versus state of हर्याना, option D, none of the above is the correct answer, ब इस पर पूछ रहा है आपसे, रेप विक्टिम या फिर जो है, नहीं रेप विक्टिम नहीं आपके कह रहा है, जितने भी लोगों के उपर asset attack होते हैं, उनके medical treatment के लिए, किस case में, honorable Supreme Court of India ने guidelines प्रोवाइड की है, तो this case is very important for the JLO exam, क्योंकि यहां पर आपको देखने को मिले की है, जहां पर हमें बताया गया है, कि किस तरीके से जो है, हम medical, किसको medical treatment कराएंगे, किसका, जिनके उपर asset attack हुआ है, ठीक, तो यहां पर बहुत सारी facility दे दी गई है, कि अगर उनको जल्दी से जल्दी medical treatment के लिए ले जाये जाएगा, medical treatment में ले जाने के बाद में, doctors की primary responsibility ह कि कोई भी paperwork वगेरा कराने से पहले, पहले क्या किया जाएगा, सबसे पहले उस victim को जिसके उपर asset attack हुआ है, उसका उपचार किया जाएगा, और उसके अलाबा एक prescribed guidelines बनाई है, कि क्या-क्या doctors को और पोलिस को, या फिर किसी भी ऐसे व्यक्ति को, जिसके उपर हमला हुआ है और उसको कोई भी व्यक्ति अगर medical emergency के लिए अस्पताल तक पहुचाता है, तो उससे भी कोई पूछताच नहीं की जाएगी, अमूवन तोर पर देखने को मिलता था, इस case से पहले, कि जब भी कोई भी व्यक्ति को कहाँ पर hospital ले जाता था, तो वहीं पर उसको बिठा लिय जाता था, और उससे कई सारी पूछताचे की जाती थी, कि आपको ये कहाँ पर मिले, कैसे मिले, तो सबसे पहली primary responsibility, ओन्रेवल सुप्रीम कोट ने इसमें held किया है, acid attack के victims, अगर किसी भी hospital में जाते हैं, तो hospital की responsibility है, कि फटाफट से उसका treatment सुरू किया जाएगा, without any unnecessary delay, clear, तो option B जो है, इसका बिल्कुल सही जवाब है, clear, चलिए, आगे चलते हैं, next question पर, which one of the following section of CRPC contains the law relating to compensatory justice, ठीक, यहाँ पर क्या कह रहा है, CRPC के निमलिखित में से कौन सी धारा प्रतिपूरक नियाय से संबंदित कानून सामिल करती है, धारा 155, धारा 156, धारा 157, धारा 359, ठीक, तो अगर हम बात करें किसकी, compensation की और compensatory schemes की, तो यह हमें section 357 of CRPC में देखने को मिलता है, option number C is the correct answer, ठीक, कौन सा option number C, इसका सही जवाब है, कौन सा, अभी मैंने पढ़ाया है, फिर भी इसके गलत answer आ रहे हैं, ठीक, 357 में compensation scheme for the victims, victim compensation की जानकारी हमको provide की गई है, तो option C जो है, इसका सही जवाब हो जाएगा, क्या है, आज सब धीले-धीले क्यों लग रहे है, पहले एक वर, जोस में नहीं आ रहे है, सारे लोग क्या दिखकर है, class समझ में नहीं आ रही है, या फिर ये dry area है CRPC का, इस बएसे पढ़ने का मन नहीं है, dry area बेसा को बच्चे, लेक अपील, रिवीजन, और हमारा जो किसका हमारा अपील, रिवीजन के जो प्रोवीजन है, उससे सबसे ज़्यादा question आपको देखने को मिलते हैं, dry area बेसक है, ये CRPC का, लेकिन यहाँ पर question बनता है, जो कि JLO के exam के लिए most important है, इसी वज़े से एक class को और extend किया है, मेरा आज क target था, कि मैं आपको अपील और रिवीजन के सारे provisions पढ़ाने के बाद, बेल के provisions को complete करा दूँगा, और कल हम CRPC की class को completely खतम कर देंगे, लेकिन एक class को इसलिए extend किया है, क्योंकि ये important area आपका छूट नहीं जाए, और इस important area से अगर question आ जाएंगे, तो आपको कैसे solve करने है, बेसक ये class boring हो सकती है, बेसक ये CRPC का important area नहीं है, लेकिन question हमारे prelims में बनेंगे और आपके JLO के exam में आपको देखने को मिलेंगे, 75 question बनाने है na CRPC के लिए, 75 questions तो आने ही आने है CRPC से, तो 75 question ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ और सिर्फ major area से ही JLO में पूछ लिए जाएं, जो dry area ह या फिर जो हमारे ऐसे questions जो के कहीं पर नहीं पूछे जाते, वहाँ पर भी आपको जो है, ये question देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक question, एक number के question के लिए, चार question को बनाएंगे, 500 number का paper होगा, 500 questions आएंगे, 50 number का paper होगा, 75 CPC, 75 CRPC से आने हैं, तो ये सारे area भी बहुत जादा important हो जाते हैं, और अब तक जो समझाया है, उसमें कुछ भी ऐसा है कि जो नहीं समझ में आया हो, बहुती simple चीज समझाई है, 357 से आज start किया था, 357 के बारे में सारी चीज़े मै मैंने आपको बता दी, तो अब तक जो भी मैंने समझाया है, वो ऐसा है कि समझ में नहीं आया हो, सर हम अच्छे से समझ रहे हैं, क्लास अश्ची चल रही है, ठीक, देखो, इस से पहले वाली क्लास मैंने 300 से 327 तक पढ़ाया, उसमें बहुती अच्छे से, मैंने एक एक च कोश्चन आ जाए, तो वहाँ पर हमें सोचना नहीं पड़े, क्यार ये कोश्चन हमने छोड़ दिया था, क्योंकि बोरिंग एरिया था, क्लियर, चलिए, स्टार्ट फिर आगे, अब थोड़ा सा रैपिड फाइर राउंड, रैपिड फाइर राउंड स्टार्ट होने वाल ट्राइल कोट, अपील करता नहाल है, पुनर रिरिक्षन नहाल है, उपरोग तुन्यालों में से कोई भी ट्राइल कोट दे सकती है, अपेल एट कोट दे सकती है, रिविजिनल कोट दे सकती है, या फिर एनी ओफ दी अबब, सारे ही कोट दे सकते हैं, यहाँ पर अभी मैंन हमारा दूसरी साइड है अपोजट पाटी जिसको पनिश कर रही है कोट ठीक है जो एक्यूज्ड था एक्यूज्ड के पास उसको अब कन्विक्ट कर दिया गया है तो कन्विक्ट हो जाने के बाद में उस व्यक्ति से कहा जाएगा कि कंपंसेशन प्रोवाइड कीजिए और अगर वो नहीं कर सकता है तो यहाँ पर स्टेट गवर्मेंट जो है विक्टिम को कंपंसेशन प्रोवाइड करेगी और उनके monetary loss का क्या करने वाली है monetary loss का हरजाना देने वाली है तो यहाँ पर तीनों चीज़ा समझने वाली है कि अगर 357 का इस्तमाल trial court के द्वारा basically first priority पे किया जाएगा क्योंकि सबसे पहले trial court में ही case को शुरू किया जाएगा और जब हम बात करते हैं trial की तो तीन तरह के trial हमें देखने को मिलते हैं सबसे पहला court of session trial उसके बाद warrant trial, summons trial और एक summary trial भी CRPC के 260 से लेकर 265 तो आपको बताया गया है clear तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको जो trial वाली stage होती है जहाँ पर charge framing की जा चुकी है किसके दोरा charge framing की जा चुकी है judicial magistrate के दोरा वहीं से जो है हमारा trial क्या हो जाएगा trial run माल लिया जाता है trial को begin माल लिया जाता है इससे पहले की जितने भी procedure होते हैं यह हमारे inquiry में आते हैं जहाँ पर judicial magistrate अपना judicial mind apply करते हैं और इससे पहले यहाँ पर final report summit होने तक या फिर closer report summit होने तक या फिर police report summit होने तक यह investigation की stage मानी जाती है तो जैसे ही हमारा judicial magistrate अपने mind को apply करने के बाद उसको अगर ऐसा लगता है कि इस class में क्या होगा मतलब इस case में कोई भी criminal matter बन रहा है तो जैसे ही charge framing की जाएगी वहीं से जो है trial की stage शुरू हो जाएगी JLO के लिए एक important question और बता देता हूँ कि charge framing की जो stage है वो हमारे trial में आएगी या फिर वो जो है हमारे किसमें या फिर वो हमारे judicial mind जहाँ पर inquiry की stage में आएगी 3 stages मैंने आपको बताई थी जहाँ पर CRPC की पूरी line of operations चलती है और इसी पूरी line of operations पर code of criminal procedure 1973 depend करता है और सारे ही चीजों को इसी के अंदर incorporate किया जाता है clear ठीक तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि जो हम बात करते है trial की तो 3 stages के trial होंगे 225 से लेकर 239 बार बार repeat करने का एक motive है बता रहा हूँ code of session trial का section कहा से कहा तक है direct पूछ लिया जाएगा 225 से 237 दूसरा हमारा warrant trial की WT की बात करें तो 238 से लेकर 250 तक कहा तक 250 तक summons trial की बात करें तो हमें देखने को मिलता है 251 से लेकर 259 तक और इसके बाद आता है 259 और इसके बाद आता है summary trial ठीक summary trial की अगर बात करें तो 200 कितना 260 से लेकर 265 ये जो है क्या है basic 4 trial है ठीक तो अगर पहला court कौन सा होगा trial court होगा और उसको लगता है कि 357 के according किसी भी victim को या फिर prosecution side को compensation मिलना चाहिए best है trial court दे सकती है लेकिन अगर ऐसा लगता है कि वो matter जब appeal में गया और appellate court के सामने ये मुद्दा रखा गया कि 357 का compensation दिया जाना चाहिए था लेकिन नहीं दिया गया है तो appellate court भी दे सकती है और उसके बाद अगर matter revision में जाता है revisional court उसको discuss कर रही है और नहीं दिया गया या फिर दिया गया है तो कम दिया गया है तो उस पर भी revision कराया जा सकता है तो यो तीनों ही court क्या होंगी तीनों ही court जो है section number 357 के right को exercise करके victim को compensation provide कर सकती है is it clear इतनी समझ में आई option D इस question का बिलकुल सही जबाब है इतना समझ में आया हाँ या ना नहीं sir हम इतना नहीं समझे आप कुछ और बता दीगे thumbs up आ गया ना चलो आ गया तो फिर session को like कौन करेगा करो जल्दी से सारे like moving ahead next question पर आ जाईए under which section of code of criminal procedure compensation is paid to the groundless arrested person क्या कह रहा है अपरादिक सहिता प्रिक्रिया की किस धारा के तहत बिना आदार पर गरफतार किये गए व्यक्तियों को मुआपजा दिया जाता है ठीक तो यहाँ पर 4 options आपको है 357, 358, 357A, 360 4 options आपको यहाँ पर देख रहे हैं पूछा जा रहा है कि अगर किसी भी व्यक्ति का groundless arrest कर लिया गया है मतलब उसको arrest करने का कोई भी आधार जिस भी authority ने उसको arrest किया है उसके पास नहीं है तो ऐसे लोगों को भी compensation दिया जाएगा क्योंकि उनका illegal arrest किया गया है तो यह किस section में हमको बताया गया है ठीक तो अगर यहाँ पर हम बात करें section number 358 की तो 358 बात करता है कि ऐसे सारे लोग जिनका arrest किया जाने का कोई भी ground नहीं है ठीक और authority कौनसी है कोई भी authority हो सकती है जिसने वो arrest किया है तो ऐसे लोगों को क्या किया जाएगा compensation प्रोवाइड किया जाएगा और option भी जो है इस question का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही answer हो जाएगा clear चलिए next question पर आते है victim compensation scheme under section 357A code of criminal procedure 1973 has been introduced by which of the following amendment दंद प्रक्रिया सहता 1973 की धारा 57A के तहत पीडित मुआपजे योजना में निम निखित किस संसोदर अधिनियम द्वारा सुरू की गई है 2005 ठीक है 2009 1978 या फिर 2006 यहाँ पर आपको चार option दिख रहे हैं act 25 act of 2005 act 5 of 2009 45 act of 1978 act 2 of 2006 बताएं फटाफट victim compensation scheme as per section 357A of criminal procedure code 1973 को किस amendment से incorporate किया गया है तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है by the amendment act of 5 2009 के amendment से इसको add किया गया है CRPC के अंदर option B जो है क्या है इसका विल्कुल सही answer है clear चलिए और criminal amendment था 2008 का जिसको के enforce में लाए गया 2009 में जहां पर हमें देखने को मिलता है 357A में क्या victim compensation scheme का पूरे provisions को add किया गया है चलिए next question पर आते है what is the maximum default sentence that can be awarded in the non-payment of compensation under section 358 of criminal procedure quote दंड प्रक्रिया सहेता 1973 की धारा 358 के तहत मुआबजे का भुगतान ना करने की इस्तिती में अधिक्तम default की सजा क्या दी जा सकती है ठीक चार option दिख रहे हैं 360, 60 days, 30 days, 90 days, 120 30 days, 60 days, 90 days या फिर 120 days किसकी बात कर रहा है कि as per section 358 of CRPC अगर किसी भी व्यक्ति जिसको arrest किया गया है और उसके arrest के compensation provide नहीं किया गया तब एक व्यक्ति को उसके लिए कितनी punishment दी जा सकती है simple question आप से पूचा गया है तो अगर आप 358 को अगर पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि 30 days की punishment उस व्यक्ति को दी जा सकती है ठीक तो option number B जो है इसका सही जवाब होगा clear चलिए moving ahead next question पर आईए एक वार इसको read कर लेते हैं इस दारा के तहट दिये गए सभी मुआबजों को इस तरह से वसूल किया जा सकता है जैसे कि जुर्माना हो यद ऐसे वसूल नहीं किया जा सकता तो जिस व्यक्ति के द्वारा यह दे है उसे magistrate द्वारा निर्दे से 30 दुनों से अधिक की अवदी के लिए साधारन कारावास की सजा दी जाएगी जब तक ऐसी रासी का सीग्र भुगतान ना किया जाए ठीक तो यहाँ पर क्या बता रहा है कि all compensation awarded under this section may be recovered as if it were a fine ठीक कैसे recover किया जाएगा उस तरीके से recovery की जाएगी जैसे के fine लगाया गया है जैसे हम CRPC के according या फिर criminal courts के according क्या करते है fine लगाते हैं तो fine की जैसे recovery होती है same उसी प्रकार की recovery जो है यहाँ पर की जाएगी and if it cannot be so recovered the person by whom it is payable shall be sentenced to a simple imprisonment for such term not exceeding 30 days as per the magistrate direct unless such sum is sooner paid ठीक तो यहाँ पर क्या किया गया है यहाँ पर आपको simple भासा में एक चीज़ बताने की कोशिश की गई है कि अगर fine की तरह recovery नहीं की जा रही है और जिस व्यक्ति को pay करना है वो pay नहीं कर पा रहा है तो उस case में याद रखना एक बहुत important बात बता रहा हूँ उस case में जिस व्यक्ति को compensation pay करने के लिए बोला गया है उस case में उस व्यक्ति को simple imprisonment कितने दिन की simple imprisonment 30 दिन तक की दी जा सकती है magistrate के दौरा ठीक है कितना simple imprisonment दी जाएगी ये question important है rigorous imprisonment नहीं दी जाती दो तरीके की imprisonment होती है एक होती है rigorous और एक होती है simple simple का मतलब कि सिर्फ आपको jail में डाल के रखा जाएगा और वहाँ पर बंदी बना के रखा जाएगा दूसरी होती है rigorous rigorous का मतलब होता है ऐसी सारी imprisonment जहाँ पर आपको jail में तो रहना ही रहना है ठीक jail में रहना है प्लस jail में रहके आपसे काम भी कराया जाएगा पिच्चरों में देखते हो ना पिच्चरों में देखते हैं के कैदी है jail में या फिर कभी jail का विजट किया हो तो आपको देखने को मिलेगा कि जितने भी हमारे imprisonment में लोग होते हैं convicted लोग होते हैं तो उनको जो है rigorous imprisonment होती है तो वहाँ पर jail में वो कुछ काम में भी indulge होते हैं जैसे पिच्चरों में देखते हैं कि पत्थर तोड़ने के लिए ले जाये जा रहा है मेल बगेरा में तो वहाँ पर लोग पत्थर तोड़ रहे हैं कैदी फिर उनको बब बिठा के दुबारा से jail में ले आते हैं तो rigorous imprisonment का मतलब होता है कि ऐसी सारी चीजें जहां पर काम भी करना पड़ेगा punishment के साथ साथ लेकिन यहां पर क्या बताया है 30 दिन की simple जो है imprisonment होगी सिर्फ आपको 30 दिन के लिए jail जाना पर सकता है clear हो इतनी बात ठीक यह यहां से चिपकेगा बिलकुल सही बात है यहीं से question एकदम चिपकेगा और jail में देखने को मिलेगा कि यहीं से question पूछा जाएगा 30 दिन with the simple imprisonment सबसे ज़्यादा उसके लिए काम के लिए पैसा मिलता है पैसा तो दिया ही जाएगा अगर पैसा नहीं दिया जाएगा तो फिर उनके जो है basic fundamental rights को क्या होगा basic fundamental rights का violation होगा पैसा दिया जाता है कुछ nominal amount और कुछ nominal standard jail के होते हैं वहाँ पर जो है अगर वो काम कर रहे हैं तो उसके लिए उनको पैसा दिया जाता है clear तो ऐसा नहीं है कि हम उनसे rigorous imprisonment बोल दिया फ्री में कुछ भी करवाई जा रहे है काम किया जाएगा तो उसके पैसे भी उनको दिये जाते हैं clear चलो आगे चलते हैं next question पर under which one of the following section of CRPC review of the judgment or final order is prohibited except to correct a clerical or the mathematical order अब यहाँ पर क्या गहरा है CRPC में निम लिखित में से किस धारा के अंतरगर्थ किसी लिपिकिया या अंतरगर्थी अत्रुटी को सुधारने के अलावा किसी निर्णय या अंतिम आदेश की समीक्षा निशेद है ठीक किसके बारे में पूछ रहा है आपसे यहाँ पर पूछ रहा है हमारे किसके बारे में हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर कोई भी अर्थमेटिकल एरर है that is 3 कर लीजे यह दोनों ही क्या है 361, 362, 360 that is 261 ही है only तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि अगर situation ऐसी है मतलब कि किसी भी जो है judgment को judgment आ गई है और उस judgment में कोई भी अर्थमेटिकल या फिर क्रेलिकर एरर्ड है तब ही जो है review की permission दे जा सकती है review समझते हो review, revision और appeal का मतलब समझते हो इन तीनों में basic difference क्या यह समझते हो सबसे ज़्यादा confusion होती है हमारी कि review क्या होगा और revision क्या होगा ठीक यहाँ पर सबसे ज़्यादा confusion होती है ठीक लेकिन आपको पता होना चाहिए कि CRPC के according जो है आपको revision की permission होती है प्लस appeal की permission होती है clear इन दोनों चीजों की हमें क्या होती है इन दोनों चीजों की हमको permission होती है और review सिर्फ और सिर्फ उसी judgment का कराया जाएगा जहां पर कोई भी mathematical या फिर critical error को correct किया जाना है तब अब review और judgment में क्या ये जो है हमारा कहां पर बताया गया है ये हमको बताया गया है section 362 of criminal procedure code 1973 में अब यहां पर एक चीज important समझाने की कोशश करता हूँ ध्यान दीजेगा सारे लोग ठीक है बिलकुल ध्यान दें सारे लोग बहुत ही ज़्यादा important चीज़ बता रहा हूँ review का नाम से पता लग रहा है न कि review कर रहा है मतलब दुबारा से जिस court ने judgment दी है suppose करिए किसी भी court ने trial चलाया और trial की stage के बाद मैंने आपको बताया था charge framing होगी charge framing के बाद trial start हो जाता है उसी time से जिस time charge framing होई है और final जब दोनों party के सारे witnesses evidence को और सारी चीज़ों को सुलने के बाद court क्या करती है judgment provide करती है और जैसे ही ये judgment provide की जाती है final जो है क्या होता है अब जो भी party दो party होंगी case में दो से अधिक भी हो सकती है एक होती है हमारी defense side मतलब और एक होती है prosecution side ठीक prosecution का का काम होता है क्या जो हमारा victim है उसको defend करना और victim के साथ जितने भी क्या हुए है जितने भी crime हुए है उस पर इंसाफ दिलाना दूसरा होता है accused side ठीक accused का मतलब क्या है जिसके उपर allegation लगे है तो अब क्या हुआ suppose कीजिए victim side ने prosecution side ने ये proof कर दिया कि accused ने जो crime किया है वो पूरी तरीके से सही है और उसमें वो जो है guilty पाया गया जब accused को guilty पाया जाएगा तो judgment में guilty पाया गया अब accused के पास अधिकार है कि जिस भी court ने trial चलाया है अगर वो उससे aggrieved है उसको लगता है नहीं साब मेरे साथ injustice हुआ मैं अभी यहाँ पर guilty नहीं था और मुझे जबरजस्ती guilty court ने declare कर दिया है तो इसके पास अधिकार होगा ठीक criminal trial चला है तो CRPC 1973 के procedure को follow करेंगे अब इसके पास अधिकार है कि यह अपने matter को लेकर कहा जा सकता है appeal में जा सकता है या फिर यह अपने matters का revision भी करा सकता है ठीक लेकिन जो review का concept है review अब यह देखिए चाहे appeal हो चाहे revision हो किसके द्वारा किया जा रहा है जिस court में trial चल रहा था उसके ऊपर के courts के द्वारा appeal और revision किया जा रहा है इसका मतलब same court जो है उस पर कोई भी दुबारा से फैसला नहीं दे रही है और नहीं अपने decisions को दुबारा से सुन रही है इसी वज़े से CRPC में आपको review का concept देखने को नहीं मिलता in comparison to CPC CPC में यह आपको देखने को मिलता है ठीक तो CRPC में हमें दो concept देखने को मिलते हैं appeal और revision का review का इतना effective way यहाँ पर हमको देखने को नहीं मिलता दूसरी बात review का मतलब क्या होता है जैसे trial court में अगर aggrieved party मतलब यह trial court है trial court की aggrieved party उपर वाले court में जाकर अपनी दलीने रख रही है कि मेरे खिलाब जो judgment आया है वो पूरी तरीके से क्या केते हैं गलत है और मैं इससे सहमती नहीं जताता हूँ मेरा जो है आप दुबारा से सुनवाई करिए clear दूसरी बात यहां पर review का मतलब क्या है यह तर आ जाईए यहां समझते हैं review का मतलब जिसने trial चलाया मतलब जिस भी court ने trial चलाया उसी को जो है दुबारा से reherd करने की क्या reherd करने की दुबारा से उस matter पर अपना पुनर विचार करने की सक्ती उसे हम review की शक्ती बोलते हैं जो कि allowed नहीं है और section 362 भी यही बात कहता है कि अगर हमने CRPC में review की powers को नहीं allow किया है तो अगर judgment में कोई भी mathematical या फिर clerical error है court का कोई interfere नहीं है ठीक यह जो काम है वो हमारे court के judgment के आने के बाद जो भी छोटे छोटी गलतियां हो गई है तो उनको 362 के according review कराया जा सकता है और mathematical और critical error को जो है पूरी तरीके से समझाया मतलब सुधारा जा सकता है read करिये 63-62 court not to alter judgment इसका सेम मतलब है कि जिसने trial चलाया उसके पास कोई भी अधिकार नहीं है कि वो अपने judgment पर पुनर विचार करके उस पर कोई भी दूसरा फैसला या alteration या addition कर सके is it clear समझ में आ रही है इतनी चीजे सर आपकी series बहुत अच्छी लगती है बहुत helpful है thank you so much ठीक आप इतनी समझ में आ गई जल्दी से आर ठीक है बहुत सारे question बच रहे हैं बहुत important point समझा रहा हूं ठीक बहुत ही important point अगर इतनी ही अच्छी लगती है और इतना ही जो है क्या को मिल रहा है तो session को like और share कौन करेगा कर दो फटाफट से like जल्दी से like कर दीजे अभी तक 50 like नहीं है यार class खतम कर रहा हूं 6 बज़े कर दूँगा क्योंकि मेरा दूसरा आज paid class है 6 बज़े से ठीक अब देखो सुनो तो यहां पर 362 कह रहा है कि कोई भी कोड जिसने judgment दिया है उसके पास अधिकार नहीं है कि वो क्या कर सके वो अपने ही जो है trial के दिये हुए judgment को दुबारा से पुनर विचार करके कोई भी alteration या addition कर सके लेकिन दो चीजों की यहां पर छूट की दी इस वैसे हम 362 को क्या पड़ते हैं as a proviso पड़ते है section 362 CRPC के general provisions का क्या है proviso है provided that हमको बता रहा है किस situation में save as otherwise provided by this court or by any other law for the time being enforced no court when it has signed its judgment or final order disposing a case shall alter or review the same except to correct the clerical or the mathematical error तो यहां पर इस section में तीन चीजें importantly बता दी गई जो repeatedly पूछी जाएंगी ठीक तो याद रखिएगा कि जो भी हमारे CRPC के इस code में दिया गया है वहां पर trial code के पास जब वो अपने final judgment को क्या कर चुका है judgment को सुना चुका है और यहां पर deliver कर चुका है तो उस समय उसके पास कोई भी अधिकार नहीं होगा means उस समय यहां पर कोई भी अधिकार नहीं है कि वो दुबारा से उस matter को सुन सके दूसरी सबसे important बात word shell का use हुआ है मतलब यह mandate लगाया गया है codes के उपर कि आप ऐसा कर ही नहीं सकते और दूसरी बात कि अगर हम बात करें कि सकी clerical या फिर mathematical error क तो उनकी जो है क्या उनके लिए code को review के लिए बोला जा सकता है यह पांच point आपके JLO में directly चिपके हुए मिलेंगे 362 से is it clear आया समझ में सबको ठीक चालो next question पर आजाओ फटापट से which section of CRPC provide the confirmation by the high court of an order of a death sentence passed by the session court prior to the execution sorry for the Hindi student convert नहीं हो पाया मतलब translate नहीं हो पाया लेकिन समझा देता हूँ क्या कहना चाहरा है यहाँ पर कह रहा है कि अगर किसी भी session court ने आप लोगों को पता है additional session judge और हमारे session judge के पास अधिकार दिया गया है code of criminal procedure में कि वो क्या कर सकते हैं वो पूरी तरीके से किसी भी व्यक्ति को death penalty award कर सकते हैं death penalty समझते हो ना मृत्यदंद दे सकते हैं लेकिन अगर हम assistant session judge की बात करें तो assistant session judge के पास ये जो है death penalty देने की कोई भी power नहीं है again I am repeating तीन judges हमें session court में देखने को मिलते हैं पहले होते हैं हमारे session judge जो सबसे उपर होते हैं उनके काम को bifurcate करने के लिए उनके काम को हलका करने के लिए additional session judge बिठाया जाता है जिसके पास same power होंगी कि वो क्या करेंगे वो जो है हमारे session judge के powers को इस्तमाल करके सारे matters को deal कर सकते हैं और तीसरा इसी court में आपको देखने को मिलेगा एक assistant session judge के जो है chair होगी जो कि इन दोनों के वो काम में help करेगा लेकिन उसकी power कितनी होगी सिर्फ 10 साल तक की imprisonment देने की power या फिर ऐसे matter जहां पर 10 साल तक की सजा हो सकती है उनी को assistant session judge हमेशा सुनते हैं तो यहां पर मैंने आपको एक chart बना कर समझाये था कि कौन सा judge कितनी sentence दे सकता है और किस matter को सुन सकता है clear अब उसी के respect में पूछ रहा है कि अगर session judge और additional session judge ने किसी भी व्यक्ति को death penalty दे दिया है तो इसकी confirmation जो है कहां से करानी होगी इसकी confirmation high court से करानी होती है ये बात हमको किस section में बताई गई है 368, 366, 371, 369 ठीक बताएं फटाफर्चे देखो यहां पर आपको पता होना चाहिए कि अगर session judge और additional session judge ने death penalty को क्या किया है death penalty को award किया है और इसका confirmation अगर high court से नहीं लिया गया तो जब तक वो death penalty execute नहीं कराई जा सकती जब तक के high court confirm ना कर दे और high court के कितने judges की bench जो है इसका confirmation करेगी this question is also important for the JLO perspective ठीक तो यहां पर बोला कि 366 में session court क्या गरेगी high court से अपने matter को दर्खवास करके भेजेगी कि हमने ये death penalty case में award की है आपकी इस पर क्या सहमती है अगर high court जो है इस पर सहमती जदा देता है तो फिर क्या होगा high court की कम से कम दो judges bench इस matter को सुनके अपनी सहमती जा है उसको confirmation भेजा जाएगा और जिस व्यक्ति को क्या किया गया है जिस व्यक्ति को पूरी तरीके से यहां पर death penalty दी गई है उसकी जो है फिर death penalty को execute कराया जाएगा और उसको fancy पर चड़ाया जाएगा ठीक तो option number B जो है इसका बिलकुल सही जवाब है ठीक चलिए next question पर आ क्लियर चलो आगे आते हैं next question पर which one of the following section of CRPC provides the power of high court to confirm sentence और annul the conviction अब यहां पर क्या गह रहा है कि high court के पास CRPC के निम लिखित में से कौन सी धाराया सजाया वारसिक दोस्चिद्ध की पुष्टी करने का उच्च नियाले की सकती प्रदान की गई है 366, 367, 369, 368 क्या गह रह है कि high court को death penalty को confirm करने के लिए किस sections ने या फिर उस penalty को confirm कर दे या फिर उसको annul कर दे मतलब high court चाहे देखो दोनों ही power high court के पास है या तो जो confirmation के लिए 366 में session court ने क्या किया session court ने भेजा high court के पास उसका approval भी दे सकता है और उसका denial भी दे सकता है यह किसकी absolute power दी गई है किस को हाई कोट को और यह यहां पर कहां पर बताया गया है 368 CRPC में हमको डिटेल में बताया गया है clear हुई इतनी बात is it clear दोनों समझ में आए 366 क्या है 366 में बताया गया है कि भाई जब भी कोई court of session death penalty अबॉट करेगा या additional session जड़ death penalty award करेगा तो जिस भी व्यक्ति को death penalty दी गई है उस व्यक्ति को क्या नहीं किया जाएगा कभी भी जो है फासी पर नहीं चड़ाया जा सकता जब तक कि high court से confirm नहीं करा लिया जाए और high court के पास power है कि वो अपना 368 के according यह order दे सकते हैं case व्यक्ति को जो है आपको क्या करना है death penalty देनी है या नहीं देनी दोनों ही power high court के पास है ऐसा नहीं होगा कि अगर भेज दिया गया है तो high court क्या करेगी high court उसका denial ही कर देगी ठीक और यह appeal और revision की power से बिलकुल अलग है यहाँ पर सिर्फ court of session की बात को high court से confirm कराने के लिए simple से यह दो provisions हमको बताए गए है clear अगर इसके बाद भी high court से confirmation आ जाती है suppose करिए approval आ गया के हाँ भाई session court 366 के according क्या कर सकती है जो भी order पास किया है उसको हम approved करते हैं और जिस व्यक्ति को फासी दी गई है ठीक या death penalty दी गई है उसको चड़ा दीजिए फासी पर जो अपने date तैकी है ठीक इसके बाद भी जो है accused person के पास अधिकार होगा कि वो जो है अपनी appeal high court में लेके जा सकता है against the court of session ठीक इसके बाद appeal जब हम कहां पर लेकर जाते हैं इसके बाद वो अपने high court गया high court से भी same फैसला आया suppose करिए के उसको जो फासी court of session ने दी थी वो बिल्कुल सही थी क्या थी बिल्कुल correct थी तो इस case में उसके पास दुबारा अधिकार होगा कि वो अपने supreme court of India के पास सही था और हम इस व्यक्ति को जो है सिर्फ death penalty ही देंगे इस case में तब जो है उसके पास अधिकार होता है कि वो जो है क्या कर सकता है वो पूरी तरीके से president of India ठीक है भारत के राश्टपती को अब तो official नाम भारत हो गया है आपने देखा G20 summit में नरेद मोधी के सामने इंडि office से बाकी president office से बाकी सारे 20 कंट्रियों को वो president of भारत के नाम से ही देखा गया अब इसके उपर जो हमारा coming session है जिसमें 18 से लेकर 22 September तक जो special subject बुलाया गया है उस पर देखते हैं government क्या reply करती है और क्या क्या चीज़स देखने को मिलती है इसके बाद supreme court से भी जो है हो गया अब जो है supreme court के रही है हाँ भाई इसको फासी देनी चाहिए उसके बाद में क्या होगा हाँ official record में अभी नहीं हुआ है लोग सबाके 18 से 22 वाले session के बाद हो सकता है ठीक लेकिन अब जो है हिंदी वाला name हमने देखा कि prime minister ने G20 summit में हर जगे use किया और official notification में भी use हुआ अब यहां पर supreme court ने कह दिया कि भाई इसको फासी पर लटका दो जिसको सजा दी गई है court of session से चल रहा है अब वो president of India के पास क्या जाएगा अपनी चमा या चिका को डालेगा ठीक क्या करेगा चमा या चिका को डालेगा और यहां पर बोलेगा कि भाई मेरी death penalty को हटा दीजिए इसके बाद राष्टपती कहां पर राष्टपती की pardoning power कहां दी गई है राष्टपती की pardoning power जो है हमें दी गई है किसमें article 72 बहुत detail में पढ़ाया था मैंने क्या क्या राष्टपती कर सकते हैं ठीक तो राष्टपती की जो power दी गई है वो 72 में दी गई है उसके according को चेंज कर सकते हैं सारी चीज़ें उनके हाथ में होती हैं इतना लंबा प्रोसीजर होता है एक व्यक्ति को फासी दिये जाने का इसी वज़े से हमें देखने को मिलता है कि डैली रेप केस 2012 फासी कब हुई 2019 छे साल लग गए उस रेप केस में और इंडिया में बहुत कम जो है क्या फासी दी जाती है और अब फासी को जो है अबॉलिस करने के कई आर्टिकल साब पढ़ते रहते होगे और यह डिमांड उठाई जा रही है कि डैथ पेनल्टी को इंडिया से बता है कि एक एक क्यूज़ पर्सन के पास इतने सारे राइट सोते हैं एक कन्विक्टिट पर्सन के पास जिसको फासी की सजा सुनाई जाती है इस और नो जल्दी बताओ अभी बहुत सारे कोशन बचे हुए आगया चलो next question पर आ जाईए फटावट से 366 की न एक बार bare act reading लेलना यार important है कुछ ऐसे words जो यहां पर may use हुआ है वैसे पूरे section में तीनों में ही starting में may use हुआ है मतलब high quote की discretion है मतलब यहां पर high quote की जो है खुद की अपनी discretion है कि वो चाहें तो इसको confirm करें वो चाहें तो इसको जो है क्या करें जो है annual कर सकते हैं ठीक लेकिन यहां पर कोई mandate नहीं लगाया गया provided that में एक mandate है उसको आप जो है bare act से read कर लीजिएगा clear next question पर आते है on beginning submitted the sentence of death by the court of session the high court may confirm the sentence annual the sentence may pass any any other sentence warranted by law all of the above is the correct answer ठीक यहां पर कह रहा है जो हमारे session नियाले द्वारा मौत का प्रस्ताब जो भेजा गया है high court को उच्च नियाले उस पर क्या कर सकता है चार options आपको देख रहे हैं अब इस question का जबाब किसी का गलत नहीं आये wrong answer मैं expect नहीं करना हूँ आप लोगों से क्योंकि सारी चीजें इसके respect में जो हमारे section number 366 से लेकर section number 371 तक जितनी भी important चीजें थी वो मैं आप से discuss कर चुका हूँ clear तो option number क्या होगा option number D जो है इसका सही जवाब होगा या तो वो confirm करेगा annual करेगा या या फिर High Court चाहे तो कोई other punishment भी उसके ब्याव पर दे सकता है जो उनको things पिट समझे all of the above is the correct answer of section question on all of the above is the correct answer of this question ठीक चलिए next question पर आईए in computation of period of limitation the period which can be excluded option A the time during which any person has prosecuting with due diligence another prosecution of the same fact in the good without good faith and in without jurisdiction दूसरा period for which the prosecution is in respect of such offence has been stayed in the injunction order तीसरा period during which the application of accused to be released on bail was pending option D both one and second ठीक परिसीमा की अवदी की एक सगे परिसीमा की अवदी की गड़ना करते समय जिस अवदी को बाहर रखा जाएगा उनमे इस निमलिकित कौन से सामिल है क्या कह रहे हैं अगर हम period of limitation ठीक period of limitation को count करते हैं तो कौन-कौन सी चीजों को exclude किया जाता है period of limitation किसी भी case को file करने की जो अवदी होती है अगर कोई भी ऐसा case है जहां पर कुछ time period के लिए उस time जो period of limitation है उसको रोक के रखा जाएगा क्योंकि अगर suppose करिये कि Jason को case करना है उसके पास 3 साल या 1 साल है case करने का समय और उस समय वो क्या है कुमा में है या फिर वो क्या है वो पागल है उस समय वो mature नहीं है कि case कर सके तो उसका period of limitation स्टार्ट कर दिया जाएगा तो उसका criminal case करने का आधिकार खत्म ना हो जाए इसी वजय से क्या किया जाता है इसी वजय से हमें देखने को मिलता है कि कुछ exceptions बताई गई है कि कब कब period of limitation को हम जो है exclude करेंगे original time से ठीक तो option D यहाँ पर क्या होगा बिल्कुल सही जवाब होगा इस पर next lecture में next या next to last lecture में आपको detail explanation के साथ बताऊंगा कि कहां कहां पर हमको क्या नहीं करना होता कहां कहां पर हमको पूरी तरीके से period of limitation को start नहीं मानना होता है यह भी JLO के exam से बहुत ज़्यादा important है ठीक moving head how many minimum number of judges of the high courts are required to sign confirmation of death sentence मिरत लंड की पुस्ती पर हस्ताक्षर करने के लिए उच्छ न्याले कितने न्यायद्यों की आवस्सक्ता होती है 3 2 4 या 5 3 2 4 या 5 अभी बताया मैंने आपको क्या बताया था मैंने अभी आपको बताया था कि at least confirmation of death sentence confirmation of death sentence अगर high court में भेजी गई है 366 के according किसके court of session के द्वारा तो at least two judges के through sign होने चाहिए ये बात कहां लिखी है ये बात section 369 में लिखी है कहां पर section 369 इसके respect में सारी जानकारी हमको provide करता है ठीक suppose करिए के high court में मालो एक high court के पास court of session ने क्या किया 366 की exercise करते हुए power को भेज दिया कि भाईया हमने एक death penalty दी है इसको confirm कर दीजिये ठीक तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि high court के अगर दो judges सुन रहे हैं और दो judges ने उस पर अपना फैसला दे दिया एक-एक के उसमें एक कहरा नहीं death penalty होनी चाहिए एक कहरा है death penalty नहीं होनी चाहिए तब इस case में क्या होगा देखो तब इस case में मैं आपको simple बता देता हूँ अगर उन दोनों का फैसला एक-एक के मत से बट गया है मतलब दो जगाए divide हो गया है तो ऐसे में यह दोनों ही जो है एक presiding officer को appoint करेंगे जो तीसरे high court judges को appoint करेंगे और फिर जो है जो तीसरे high court judge का जिसके पक्ष में आएगा एक कह रहा है हाँ एक कह रहा है ना अगर इन्होंने यह कह दिया नहीं साहब इसको नहीं होनी चाहिए तो 2-1 की majority हो जाएगी और उसके बाद वो decision जो है court of session को बेज दिया जाएगा ठीक तो यहाँ पर क्या होगा दो judges at least उस चीज को सुनें के high court के पास जो death penalty के matter confirmation के लिए भेजे गए है और यह कहाँ पर 369 CRPC में बताया गया है ठीक फटाफस ते इसको read करते हैं और फिर इसके बाद जो है session को हम bind up करेंगे confirmation or new sentence to be signed by two judges in every case so submitted the confirmation of the sentence or a new sentence or order passed by the high court shall when such court consists two or more judges be made passed and signed by at least two of them ठीक तो यहाँ पर at least two of them का मतलब यह हो गया कि कम से कम 2 judges उसकी पुस्टी करेंगे उसको जो है क्या करेंगे उसको सेहमती देंगे और उस पर उनके signature होना और उनके seal लगी होना बहुत जादा जरूरी है तभी उस death sentence को क्या माना जाएगा confirmation माना जाएगा clear इतनी बात अगर एक-एक के ratio में बट जाएंगे तब मैंने जो procedure समझाया है कि तीसरे presiding officer high court judge से मदद ली जाएगी और जो तीसरे judge सब high court के उस पर अपना मद देंगे वही सारी चीज़े क्या होंगी वही सारी चीज़े final मानी जाएगी clear होई इतनी बात आज हम जो है क्या आज हम discussion करने वाले है class number 14 में जो appeal reference और review का revision का जो procedure है CRPC का और इससे आपके बहुत सारे questions आते हैं और आज के session में हम transfer of cases के बारे में भी discuss करेंगे और यह हमारी second last class है ठीक है और इसके बाद हमारा code of criminal procedure 1973 1973 पूरी तरीके से complete हो जाएगा आज के session का main important topic है वो है appeal हम CRPC के appeal के सारी चीजों को discuss करेंगे इसके बाद हम यहाँ पर एक reference का concept है इसको detail में समझेंगे प्लस इसके बाद में हम revision की जो सारी powers दे रखी है court of session और high courts को उसके respect में सारी चीज़े समझेंगे तो आज हम basically 372 से लेकर जो हमारा 405 तक के important sections है इनके बारे में detailed discussion करने वाले हैं और दूसरी सबसे important बाद कि जो आपका हमारा इसके बाद 406 से लेकर 411 तक transfer of cases के provisions हैं उनको details में discuss करने वाले हैं प्लस जो हमारा remission और commission और जो हमारे state government की power है किसी इंसान की life imprisonment को 14 साल के लिए imprisonment में बदलना ये सारी चीज़ें जो है आज के session में discuss करेंगे उसके बाद कल जो आपका last lecture होगा उसमें bail के respect में सारे important provisions को पढ़ना है प्लस आपका section 460 और 461 को detail में पढ़ना है और उसके respect में जितने भी आगे अब हमारे 482 के 484 के respect में जो questions मते हैं उसको भी हम कल discuss करेंगे प्लस section 176 CRPC को मैं आपके साथ discuss करूँगा जो मैंने आपका छोड़ रखा है clear अब ये हमारी second last class है अब इस second last class में आपको कुछ important चीज़े करनी है वो क्या-क्या important चीज़े हैं और कैसे आप कर सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ आज का जो है आपका कुछ important homebuck भी है जो आपको करना है ठीक सबसे पहले आप ध्यान रखिएगा कि आपको जो है अब सारे chapters के name मियाद करने है ठीक जहाँ पर आपको summons किस chapter में दिये गए है warrant किस chapter में दिये गए है maintenance किस chapter में दिया गया है ठीक हमारे arrest के safeguard कहाँ पर दिये गए है कौन से chapter में आते हैं उसके बाद आपको देखने को मिलता है कि जो हमारा FIR का concept है वो कहाँ पर है उसके बाद complaint का procedure कहाँ है उसके बाद warrant trial कहाँ दे रखा है summons trial कहाँ दे रखा है summary trial कहाँ दे रखा है court of session trial कहाँ दे रखा है उसके बाद हमारे जो जितने भी revision, reference और appeal का जो concept है उसमें कौन से chapter में क्या-क्या बताया गया है, इसके बाद transfer power, courts की जो transfer करने की power है, वो किस chapter में दी गई है, उसके बाद bail के provisions कहां पर है, remission, commission कौन से chapter में दिया गया है, प्लस इसके बाद inherent power को किस chapter में fall कराया जाता है, तो आज का जो सबसे बड़ा important homework है, क्योंकि यहां से भी JLO में आपके question देखने को मिलेंगे, मैं कल रात को बैठके आपके जब JLO के question बना रहा था, तो previous year papers मैंने देखा, कि बहुत से question ऐसे हैं, जो आपको chapters के basis पर भी CRPC से पूछे जा रहे हैं, तो आज जितनी भी important chapters यह मैंने आपको लिखवाए हैं, इन सारे chapters पर आपको क्या करना है, इन चारज chapters पर आपको major focus रखना है, और major focus रखने के बाद इनके chapter number at least आपको याद होने चाहिए, अब फटाफट से सारे लोग जो है, इस session को जल्दी से like करना start कर दीजे, मैंने अपना काम start कर दिया है, और आज हम मैं आपको पूरा appeal और revision plus reference के concept को समझाने वाला हूँ, ठीक? अब यहाँ पर एक important बात कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं, और जो भी हमने CRPC 1973 की इस marathon class में पढ़ा है, वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की हैं, वो सारा content अपूर शर्मा ओफीशल इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा और अपूर शर्मा 252 ये है मेरा Instagram account, इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूँ, तो आप मैंसे जितने भी लोग मुझसे connect होकर अपना कोई भी doubt या सवाल पूछना चाते हैं, वो अपूर शर्मा ओफीशल 252 अपूर शर्मा ओफीशल आप telegram पर जाकर सर्च कीजेगा, आपको मेरा group मिल जाएगा, इस group में मैं आपको daily basis पर, जो है MCQ practices कराता हूँ, जो के judiciary के और APO के perspective से बहुत जादा important है plus इसमें मैं आपको current affairs चाहें, वो legal current affairs हूँ या फिर आपके general current affairs हूँ या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं, चाहें तो freshers के लिए, या फिर जो है आपके advocate, जो के experience advocate वाली हैं, उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती है, तो आप मुझसे यहाँ पर connect होकर आज का सारा content घटा कर सकते हैं, अब एक important बात कि अगर आप study IQ judiciary के live foundation batch 7 को join करना चाहते हैं, जिसकी classes 6th of October से start हो चुकी है और इसमें admission लेने की 9 October last date है, तो यह हमारा comprehensive plan है, जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी, वो भी 12 महिने में यह पूरा batch live रहेगा और live classes में आप अपने टीचरों से बात करके, discussion करके, अपने सारे doubts को solve कर सकते हैं, अगर आप इस batch में admission लेना चाहते हैं, तो आपको APU का code use करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं, admission लेने का क्या procedure होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको जो है, Google पर जाना है, और Google पर जाकर सर्च करना होगा study IQ judiciary, जैसे ही आप Google पर जाएंगे, Google पर जाकर आप सर्च कीजिएगा, phone से, laptop से, tap से या फिर सारी चीजों से, study IQ judiciary यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, जैसे ही आप study IQ judiciary को सर्च करेंगे study IQ judiciary को सर्च करेंगे, हमारी original website पर जाएगा, वहाँ पर आपको life foundation batch 7 का comprehensive plan देखने को मिलता है, 40,000 का यह batch है इसको आप मात्र 24,999 में 24 मंत की validity के साथ ले सकते हैं, buy now के option पर जब आप जाते हैं, तो यहाँ पर offer available में जाकर आपको मेरे नाम के तीन अक्षर का एक promo code डालना होता है चाहें आप capital में डालें, या small में डालें, A, P और U मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे, 24,999 में यह life foundation batch आपको provide किया जाएगा, 24 मंत की validity के साथ में, इसके बाद buy now के option पर जाना होता, इतने सारे payments के option आते हैं, जैसे ही आप जो है इन में से किसी भी माद्धिम का high one भविष्य में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रहा हो, तो आप जो है मुझसे मेरे telegram गूरूप पर या फिर instagram पर message करके इन batches की जानकारी ले सकते हैं, हो सकता है कुछ बच्चे इस वीडियो को आज से 2 या 3 महीने बाद देखें, तो उनके law colleges में हैं, उनके लिए भी आपके जो है 2 या 3 साल के program बनाए गए हैं, जिसमें आपको पूरा law 2 या 3 साल में complete कराया जाता है mentorship भी मिलती है, hand return notes भी मिलते हैं, legal updates भी मिलते हैं और आप अपने college time से ही तयारी कर सकते हैं, तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्धियम से payment करके इस batch को join करेंगे, तो आपको APU के code को लगाने से, मतलब मेरे code को लगाने से, ये batch 24,999 24 मत की validity के साथ मिलेगा, प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है that is called study IQ judiciary महापक ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा तो APU के code से, दो-दो courses, दो साल की validity के लिए आपको मिल रहे हैं, आज ही जाकर इसमें enroll करिए, तो जब हम appeal के chapter को start करेंगे, तो पहला ही section देखने को मिलेगा, कौन सा 372, और 372 बात करता है, no appeal to lies unless otherwise provided, इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी इस chapter में दिये गए हैं मतलब 372 से लेकर 394 ठीक, इन sections के बीच में जहां जहां पर appeal करने की गुंजा इसको बताया गया है, उनी matters पर, क्या, उनी subject matters पर सिर्फ CRPC में appeal की जाती है वरना इसके अलाबा किसी भी other matter पर CRPC में appeal कभी नहीं की जाए question so नहीं हो रहा question so नहीं हो रहा क्या दिक्कत आ रही है board नहीं दिख रहा है क्या question तो मैंने कराया नहीं मैं बस statute right से start कर रहा हूँ और section 372 से हम जो है आज पढ़ेंगे, उसके बाद में मैं आपको question कर रहा हूँग board दिख रहा है ड़ा देते हो बीच बीच में ठीक, देखो अब यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, यहाँ पर आपसे बहुत ही important चीज़ पूछ रहा है और आपको एक चीज़ बताने की कोशिश की जा रही है और यहाँ पर क्या बताये गया है आपको simple भासा में एक चीज़ बताई गई है कि जो हमारे appeal के provision है section 372 से लेकर 394 CRPC तक उनी subject matter पर सिर्फ हम appeal कर सकते हैं वरना किसी भी other matter पर जो CRPC में है उस पर appeal नहीं की जा सकती इसी वज़े से जो ये statute statute समझते हो ना मतलब जो CRPC कहता है वही जो है क्या है वही पूरी तरीके से क्या है appeal करने का right होता है अब तीन concept यहाँ पर देखने को मिलते हैं पहले तीनों concept को समझिए फिर हम 372 के respect में सारे discussion करते हैं अब तीन concept है सबसे पहले है appeal दूसरा है हमारा reference तीसरा है हमारा revision ठीक है यह तीन concept आपको CRPC में देखने को मिलते हैं सबसे पहले concept पर अगर नजर डालें तो एक चीज दिखाई देती है कि जो हमारा appeal का right है जहाँ पर हम CRPC के कोई भी चीजों को कर रहे हैं यह हमारा appeal का right है यह कहाँ पर दिया है section number 372 से लेकर 394 तक दिया है और यहाँ पर हमें एक exhaustive list दी गई है exhaustive list समझते हो न exhaustive list का मतलब होता है ऐसी चीजें जो के यहाँ पर लिख दी गई है इन जो है क्या इन 20 sections में जिनको लिख दिया गया है सिर्फ उन पर ही जो है क्या CRPC के अंडर appeal की जा सकती है और appeal party यां कब करती है कर रही है court judgment दे दे रही है और judgment में जो दो तो party होंगी अगर किसी के बीच में dispute है पहली party कौन सी होगी पहली party होती है हमारी accused जिसके उपर charges लगे है और दूसरा जो victim कहलो या फिर prosecution कहलो इन दोनों के बीच में कोई dispute था उसका judgment किस ने दिया court ने दिया है कि वो क्या कर सकता है वो CRPC के अंदर appeal को file कर सकता है is it clear is it clear इतनी चीज़ समझ में आई यह क्या हो रहा है आज क्या हो रहा है मजा नहीं आ रहा आएगा मजा start तो करने दो ठीक आ रहा ना इतनी चीज़ समझ में आगई में क्या बताना चारा हूँ क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को मेरी जो intention है वो आप तक पहुँच रही है ना तो session को like किया है और ना ही session को अभी तक share किया है सारे बच्चे आए भी नहीं है class में ठीक चलो ठीक है start करते हैं जगो इसी को continue करना है ठीक तो अब जो भी party हारी है उसके पास appeal में जाने का अधिकार है अब यहाँ पर appeal में जाते कैसे हैं इस procedure को समझो ठीक अभी इन दोनों point को side में रख देते हैं बच्चा इन दोनों point को अभी discuss करेंगे पहले appeal की सारी चीज़े समझ लो देखो appeal में कोई भी इनसान जा रहा है जो एग्रीब्ट party है ठीक एग्रीब्ट party जिस judgment से satisfy नहीं है वो क्या कर रहा है अब appeal का systematic तरीका क्या है मैं आपको एक बार बता देता हूँ तो systematic तरीके को समझने के लिए साथ साथ notes भी आपको यहां पर मेरे साथ बनाने होंगे वरना आपको यह सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी याद रखिएगा कि ऐसे सारे matters जहां पर कोई भी high court ने क्या किया है high court ने trial चलाया है high court ने trial चलाया और high court ने trial चलाने के बाद एक party को क्या कर दिया जिसके उपर charges लगे थे उसको convert कर दिया तो उसको अगर ऐसा लगता है कि जिस party को जो punishment दी गई है judgment के according high court के तो उसके पास अधिकार है कि वो क्या कर सकता है supreme court में जाकर appeal कर सकता है कहां पर appeal करेगा supreme court में अगर उससे नीचे वाले court की बात करें तो या आप तो हमारा court of session trial होगा या फिर हमारे क्या होंगे हमारे additional session judge होंगे ठीक additional session judge ने कोई भी decision दिया है या फिर वो सारे courts जिन्होंने साथ साल से ज़्यादा की किसी को punishment दिये बहुत ही important चीज़ बता रहा हूं अगर नहीं दिख रहा है तो मैं थोड़ा इदर हो जाता हूं इस पार्ट को लिखना बहुत जरूरी है दिख रहा है आप लोगों को नहीं दिख रहा है मैं side में होके समझा रहा हूं ठीक है अब दिख रहा है अगर court of session ने दूसरा point अगर high court ने trial चलाया है वहाँ पर जो भी एग्रीवट पार्टी है उसके पास अधिकार है कि वो कहां जा सकती है supreme court में उस case की appeal को लेकर जा सकती है clear दूसरी सबसे important बात कि court of session या additional session जज़ ने trial चलाया है या फिर ऐसे जो magistrate हैं जिनोंने किसी भी offense में या फिर ऐसे trial चलाया गए है जहां पर किसी भी व्यक्ति को 7 साल से जादा की सजा दी गई है तो वो जो है क्या करेंगे उनके पास अधिकार होगा कि इन सारे courts के aggrieved party के पास अधिकार होगा कि वो कहां जा सकते हैं वो trial में जा सकते हैं वो जो है अपना appeal लेकर high court जा सकते हैं लेकिन अगर ऐसे सारे मुकदमे जो के हमारे किसी भी judicial magistrate first class judicial magistrate second class या फिर cjm ने सुने हैं और वो सारे क्या उसमें 7 साल से less than 7 years की punishment दी गई है तो उनकी appeal जो है कहां पर जाएगी उनकी appeal जो है court of session में जाती है ठीक तो यह basic funda होता है यह hierarchy होती है जहां पर हम देखते हैं कि कैसे कैसे किस court की appeal कहां पर जाएगी is it clear इतनी चीज समझ में आ गई हां या ना जवाब नहीं दे रहे हो है राज क्या चक्कर है इतनी चीज समझ में आ गई पहले जवाब दो तव आगे चलेंगे class में पहले जबाब दीजिए तव आगे चलेंगे बताईए जी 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 आ गई तो अब ये हमारा हो गया appeal का procedure और ये CRPC में इसी तरीके से काम करता है ठीक अब दूसरी important चीज क्या है कि कुछ petty cases होते हैं मतलब छोटे-छोटे offenses होते हैं जहां पर कोई भी appeal क्या कहते हैं हमारी नहीं की जा सकती ये बात हमको 375 में बताई गई है तो जब हम 375 को पढ़ेंगे इसके तब हमको पता चलेगा कि petty offenses में हम appeal नहीं कर सकते जैसे अगर हम petty cases की बात करें तो petty cases में अगर high court क्या चुपका रहा है जुर्माना लगा रहा है ठीक है तो इन दोनों ही cases में क्या कोई भी appeal supreme court लेकर नहीं जा सकता एगृट पार्टी के पास अधिकार नहीं होगा ठीक दूसरी सबसे important बात क्या है कि अगर हमारा कोई भी court of session है या फिर other judges है और वो क्या कर रहे हैं एक महीने की punishment दे रहे हैं नई तीन महीने की punishment दे रहे हैं थ्री मंथ की punishment और कोई भी fine impose कर रहे हैं 200 रुपे तक का तो इसकी high court में appeal नहीं लेकर जा सकते और तीसरी सबसे important बात कि judicial magistrate first class कोई भी 100 रुपे तक का fine लगा रहा है तो और एक मंथ तक की punishment दे रहा है तो उसकी appeal court of session में नहीं ऐसे ही यह हमारे petty cases के offenses हैं मैं अभी आपको इन सबको detail में बताऊँगा लेकिन अभी मैं आपके साथ क्या कर रहा हूँ अभी मैं जो है आपके साथ सिर्फ appeal का overview ले रहा हूँ तो overview सब लोगों को समझ में आ गया तो यह हमारी appeal होती है जो कि statutory right है जहां पर aggrieved party के पास अधिकार है अब देखो aggrieved party हमेशा accused नहीं होगी बहुत सारे लोग यह समझते हैं कि accused के against में decision आया उसको convict कर दिया गया तो वो क्या होगा वो appeal में जाएगा victim भी हो सकता है जहां पर victim को ऐसा लगे कि किसी भी accused person को क जुरुमाना लगाया गया है तो ऐसे cases में victim का भी अधिकार है कि वो भी appeal में जा सकता है जो भी हमारे 372 से लेकर 394 तक sections में specifically बताया गया है clear चलिए अब आते हैं हम अपने दूसरे concept पे दूसरा concept आपको यहां पर देखने को मिलता है ठीक है यहां पर आपको review का concept देखने क को नहीं मिलता क्या नहीं मिलता हम review मतलब जो court क्या decision दे रही है वही court दुबारा से अपने matters को नहीं सुन सकती यह अधिकार हमारे हमें CRPC में नहीं दिया गया क्योंकि यहां पर हम deal किस से कर रहे हैं यहां पर हम deal कर रहे हैं किसी भी life किसी भी इंसान की life से और एक व्यक्ति को सुनकर अपना judgment दे दिया है तो उसी को जो है दुबारा से review करने के लिए दुबारा से पुनर जो है क्या पुनर विचार करने के लिए कोई भी अधिकार CRPC में नहीं दिया गया है clear तो यहां पर यह concept कल हमने समझ लिया था कि CRPC में review का concept हमें देखने को नहीं मिलता लेकि trial court में कोई भी case pending है अब इसका trial court trial conduct कर रही है अब इस trial court के सामने एक एसी समस्या आ जाती है जहां पर एक ऐसा question raised हो जाता है जिस पर इस trial court के पास कोई भी समाधान नहीं है एक ऐसा question इस trial court के सामने आ गया जहाँ पर इसके पास इसका कोई भी समाधान नहीं है तो इस case में क्या trial court उस question को अपने आप deal कर सकती है या फिर वो क्या करेगी वो जो उससे उपर वाले court होंगे उनको वो issue जो है क्या कर देगी specific issue को भेज देगी और उनसे कहेगी कि इस पर क वाले court जो भी situated court होंगे उनको क्या करेगा उनको approach करेगा और approach करने के बाद इनसे कहेगा कि भाई ये question of law है और इस question पर मेरे पास कोई भी solution नहीं है इसका मुझको क्या दे दिजीए इसका मुझको solution दे दिजीए तो जो उपर वाले judges होंगे या उपर वाला जो court होगा वो जो है उस पर जो भी अपना suggestion देगा और उस suggestion को जो है दोबारा से trial code को refer किया जाएगा जिसने वो question पूछा है और तब तक के लिए वो trial क्या कर दिया जाएगा वो trial stop कर दिया जाएगा जो भी हमारा trial चलना है जहां पर reference की requirement पड़ रही है उस trial को stop कर दिया जाएगा जैसे ही reference में पूछे गए question का जवाब हमारे उपर वाला court नीचे वाले court को देगा वो trial दुबारा से start हो जाएगा और reference court मतलब जिसने reference भेजा था court को जो trial चल रहा था उस court के पास पूरी power होगी कि वो जो भी जवाब आया है उसके basis पर उस trial को आगे continue करे और अपना judgment दे is it clear is it clear समझ में आया समझ में आया या नहीं आया जब तक reference का question उपर वाले court के पास गया है और वो court जब तक वापस उस question का जवाब नहीं दे देती ऐसे question of law ऐसे question of fact जो कि हमारे trial court के सामने पहली बार raise हुए है तो वो सारी चीज़ें कहां पर बेजी जाएंगी वो सारी चीज़ें हमारे उपर वाले court को भीजी जाएंगे और उपर वाले court जैसे ही answer कर देंगे उस trial को दुबारा से start कर दिया जाएगा यह क्या होता है यह होता है हमारा reference का concept अब इसके बाद आता है एक हमारा revision का concept कौन सा आता है इसके बाद आता है हमारे revision का concept ठीक और revision का concept यहां पर आपक पार्टी के पास appeal का right नहीं है, याद रखिएगा यह बहुत important question है, जेलो वाले बच्चों के लिए, जहां पर parties के पास appeal का अधिकार नहीं है, वहां पर वो क्या कर सकती है, वो जो है revision apply कर सकती है, या फिर जहां पर parties के पास appeal का right है, और वो जो है क्या नहीं कर पाई है, वो उ ठीक, show motor power मतलब यह ऐसी power होती है, जहां पर कोई भी उपर वाली अदालत जिसके under, कोई भी अदालत क्या कर रही है, trial चला रही है, और उसको ऐसा लगता है, कि यह trial में कुछ unfair means का इस्तमाल किया जा रहा है, या excessive power का इस्तमाल किया जा रहा है, trial court के द्वारा, तो ऐसे cases में उपर वाले code जो हंगे, वो जो है, उनसे issue motor power का इस्तमाल करके, उस matter को अपने पास ले लेंगे, call off कर लेंगे, और उसका revision start कर सकते हैं, is it clear, ठीक, तो यह तीन unique concept हमें देखने को मिलते हैं, और इन तीनो unique concept में, आपको सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, अब इनी तीनो questions पर हमें जो है, discussion करना है, अब आपको क्या करना है, अब आपको मेरे साथ connect हो जाना है, और एक-एक करके पढ़ना है, सबसे पहले statutory right क्यों है, इसको पढ़ लेते हैं, no appeal to lie unless the otherwise provided, जो भी इस हमारे sections में, जो हमारे 22 sections हैं, यहाँ पर जो provide किया गया है, इसके अलाबा कोई भी इंसान अपने matters को लाकर क्या नहीं कर सकता, अपील में नहीं ले जा सकता, no appeal to lie from any judgment or order of the criminal court, except as provided by the court, by any other law for the timing in force, इसका मतलब किसी भी अपराधिक न्याले के किसी भी फैसले या आदे से खिलाब कोई भी अपील तब तक नहीं की जा सकती, जब तक इस सहेता के उस समय लाग तब तक किसी भी matter पर appeal नहीं की जा सकती है, दूसरा इसमें provided that क्या बता रहा है, provided that the victim shall have right to prefer an appeal against any order passed by the court, acquitting the accused or convicting or a lesser offense for imposing the inadequate compensation and such appeal shall lie to the court to which appeal ordinary lies against the order of conviction of such court, यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर पीडित व्यक्ति जो है उसको ऐसा लगता है कि उसके against में decision आया है, या फिर दूसरी बात कि उसके case में किसी भी accused person का जो है क्या proper punishment नहीं दिया गया है, proper उस पर fine नहीं लगाया गया है, proper compensation उसको नहीं मिला है, तो इस case में क्या कर सकता है, victim व्यक्ति भी जो है, इस statutory right को इस उपर वाले quotes में जो भी हमारे procedure बताए गए है, उसके according appeal कर सकता है, clear, चलिए, ठीक, तो ये हो गया हमारा statutory right, ये question बिटा direct chip का हुआ मिलेगा, और कहां पर provide किया है, 272 of CRPC में provide किया गया है, clear, चलो, आ गया समझ में, आ गया समझ में, देवी देवताओ, कुछ बताओगे, ह क्या होता है, मतलब reference क्या होता है, और revision क्या होता है, और appeal क्या होती है, बताइए, yes, ठीक, अब एक question को समझ लिया, और तीनों जो है, हमने चीजों को समझ लिया, अब आते हैं इनके questions पर, appeal, reference और revision के questions में, अब आपके साथ start करने वाला हूँ, पहला question आपके screens पर, under which section of CRPC, sessions court excise the power of appeal from conviction, CRPC की किस धारा के अंतरगा, सत्र नियाले, दो सिद्धी के विरुद्ध अपील की सकती का प्रियोग कर सकती है, 372, 397, 374, 398 of CRPC, चार question आपको यहाँ पर दिये गए हैं, बताइए, क्या इसका सही जवाब है, देखो, यहाँ पर पूछ रहा है, कि court of session, अपनी power of appeal conviction पर कब इस्तमाल करेगी, और कब इसकी जो है, क्या starting की जा सकती है, तो यह section कौन सा है, यह section है, हमारा section 374 of CRPC, और इसका option number क्या, option number C is the correct answer of this question, clear? moving ahead, next question पर चलते हैं, एक बार 374 को पढ़ लो, बहुत important है, जैसे 372 समझाया है न, वैसे ही, आपका 374 सबसे ज़्यादा important section है, हमारे appeal के provisions का, बात करता है, appeal from conviction, कब जो है, appeal पर conviction किया जा सकता है, तो सबसे पहला clause कह रहा है, any person convicted on trial held by the high court in extraordinary original criminal jurisdiction में appeal to supreme court, ठीक, अपने असाधारन मूल अपरादिक छित्रों में, उच्च नियाले द्वारा आयोजित मुकदमे में, दोसी ठहराया गया, कोई भी व्यक्ति, सर्वोच नियाले में appeal कर सकता है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर कि अगर high court में trial चलाया गया है, बिटा, आब एक एक करके समझते जाना, और लिखते जाना, यहाँ से question बनेंगे, और JLO में यहीं से पूछा जाएगा, फिर गलत करके मताना, अगर high court ने क्या किया है, high high court ने trial चलाया है, और उसमें कोई भी party के खिलाफ, जो है decision आया है, चाहे वो aggrieved party हो, चाहे वो victim side हो, prosecution side हो, इन में से कोई भी party इस decision से aggrieved करती है, उसके पास अधिकार होगा, कि वो क्या कर सकती है, वो honorable Supreme Court of India में जाकर trial करा सकती है, और अपनी appeal को file कराकर उसका trial करा सकती है ठीक, दूसरा, any person convicted on a trial held by the session judge, और additional session judge, और on held by any court in which a sentence of imprisonment more than 7 years has been passed against him, और against any other person convicted at the same trial, may be appealed to high court, आया किसी को ये चीज़ समझ में, क्या कह रहा है, जहां पर हमारा कौन कौन से court, या तो court of session, ठीक है, या फिर additional session judge, ठीक, इसके अलावा, अगर कोई भी magistrate, चाहें CGM हमारा 7 साल से ज़्यादा की punishment दे दे, वैसे दे नहीं सकता है, CGM की limit कितनी है, maximum 7 years तक की imprisonment देना, इसका मतलब यहां पर हमें समझाना चाह रहे हैं, कि वो सारे court, ठीक, जिसमें हमारे assistant session judge आ जाएंगे, assistant session judge ने, किसी भी matter में क्य किया है, 7 साल से ज़्यादा की punishment दी है, और अगर उन सारे judges से, उन सारे judges के order से, कोई भी व्यक्ति क्या होता है, aggrieved होता है, aggrieved मतलब, वो सहमती नहीं जता रहा है, ठीक, तो यहां पर क्या बताये गया है, कि अगर 7 साल से ज़्यादा का punishment किसी भी court ने दिया है, उसकी appeal कहा हमारी high court जाने वाली है, और court of session और additional court of session की appeal भी कहा जाने वाली है, high court जाने वाली है, ठीक, तो यहां पर 3 judges निकल कर आए, और वो 3 judges कौन से हैं, वो 3 judges हैं, हमारे, वो 3 judges है, court of session judges, additional session और हमारे assistant session judge, ठीक, और यह 3 की appeal कहां जाएगी, 3 की appeal बच्चा high court जाएगी, clear कहां पर जाएगी, high court जाएगी, तो अब दूसरे clause ने क्या बताया, कि किन किन matters में high court में जाकर हम appeal कर सकते हैं, ठीक, तो यह 3 court की appeal high court में जाएगी, moving ahead, उसके third clause पर any person, अब देखो क्या गह रहा है, उपदारा 2, कि दिये गए निर्देश अनुसार, सहेज कोई भी व्यक्ति, ठीक, मतलब यहाँ पर क्या गह रहा है, जो हमारा second clause में लिखी हुई बात है, उसको ध्यान में रखते हुए, ठीक, उसको ध्यान में रखते हुए, हम क्या third clause को read करेंगे, मतलब वहाँ पर दो चीजे बताई गई, court of session, additional court of session की appeal, high court में जाएगी, अगर assistant session judge, 7 साल से ज़्यादा की punishment किसी भी matter में offer कर रहा है, तो उसकी aggrieved party अपनी appeal को high court में लेकर जाने वाली है, इन दोनों ही बातों को ध्यान में रखते हुए, अब जो है clause 3 को read क option a, convicted on a trial held by a metropolitan magistrate, मतलब यहाँ पर क्या कह रहा है, जो भी हमारे mm होंगे, metropolitan magistrate, assistant session judge, or the magistrate of first class, or any second class, अब यहाँ पर चार बाते निकल कर आ रही है, चारों का नाम लिखा गया, किसका, mm का, ठीक है, assistant session judge का भी नाम लिखा गया है, plus यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, judicial magistrate, jm first class, और jm second class का नाम लिखा गया है, ठीक, sentence under section 325, or in respect of whom, an order has been made, और a sentence has been part under section 360, by a magistrate, may appeal to the session court, अब यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर आप समझेगा, अगर इन में से, कोई भी magistrate क्या कर रहा है, कोई भी magistrate, trial चला रहा है, अपने यहाँ पर क्या, trial चला रहा है, और उ punishment प्रोवाइड कर रहा है, जो कि 7 साल से कम है, तो ऐसे cases में, इन सारे magistrate की appeal कहा जाने वाली है, ऐसे cases में, इन सारे magistrate की appeal, जो है, हमारे court of session, session judge के सामने, सुनी जाएगी, लेकिन यहाँ पर, अगर assistant session judge ने, 7 साल से ज़्यादा की punishment दी है, कितनी, 7 साल से ज़्यादा की, अग जाएगी हाई कोट में जाएगी इस बात को याद रखिएगा यही सबसे important question है जो repeatedly GLO में पूछा जाता है और आगे भी पूछा जाता रहेगा अब आपको clear हो गया कि कैसे कैसे appeal किस court की कहा जा रही है GM first class MM GM second class और additional session judge 7 साल से नीचे की punishment सुना रहे हैं तो सबकी appeal है कहा जा रहे हैं court of session में जा रहे हैं और court of session additional session judge assistant session judge या फिर other ऐसे हमारे क्या other ऐसे court जो के 7 साल से ज़्यादा की punishment दे रहे हैं तो उनकी appeal कहा जाएगी high court में जाएगी और high court में अगर कोई भी trial चला है तो उसकी appeal कहा जाएगी वह supreme court में जाएगी और यही पूरे hierarchy है हमारे appeal की जहां से question बार बार repeatedly आपसे पूछा जाता है मज़ा आ गया आ गया मज़ा यही appeal की hierarchy है समझ गए चालो फिक तो इस question का जो सही जवाब है वो क्या है section 374 of CRPC option number C moving ahead next question पर आ जाओ any person convicted on a trial by the additional session judge for an offense which may sentence imprisonment more than कितना seven year मैंने आपसे कहा था specific question बना कर लाया हूँ जो question आपसे पूछा जाएगा किसी ऐसे अपरात के लिए अतरिक सत्त नियादीज द्वारा मुकदमे को दोसी ठेराया गया है जो कि कोई व्यक्ति जिसमें कारावाज साथ साल से अधिक है और appeal कर सकता है ठीक तो session judge chief metropolitan magistrate high court या फिर supreme court ये चार question आपसे पूछे गए हैं अब देखो कौन से additional session judge की बात हो रही है अगर यहाँ पर मैं आपका assistant session judge लिख दूँ और उसके पास 10 साल की power होती है किसी भी व्यक्ति को सजा देने की उसमें से वो 7 साल से ज़्यादा की punishment किसी भी व्यक्ति को offer कर रहा है तो उसकी appeal कहाँ जाएगी उसकी appeal जाने वाली है हमारी कहाँ पर हाई कोट में लेकिन अगर साथ साल से less than seven years की क्या कर रहा है less than seven years की जो है punishment provide कर रहा है additional session judge तो उसकी appeal कहाँ ले जाएंगे court of session में ले जाएंगे ठीक तो यहाँ पर जो सही answer होगा option number c is the correct answer of this question clear यार जल्दी जल्दी answer करो बहुत सारे question बज़ रहे हैं appeal appeal समझने में 7 बज़ा दिया आप लोगोंने जल्दी answer करिये ऐसे काम नहीं चलने वाला rapid fire round सुरू कर रहा हूँ appeal के concept जितने important थे वो सारी बता दी है moving ahead next question पर आईए in criminal appeal an accused person dies and his near relative wish to continue within how much time they must be apply अब क्या कह रहे है अगर कोई भी यद किसी आपरादिक appeal में किसी अभिवक्ति की मिरत्य हो जाती है और किसी निकट संबंदी appeal को जारी रखना चाता है तो उसे कितने समय के भीतर आवेदन करना होता है चार महीने तीन महीने 60 दिन या फिर 30 दिन क्या कह रहे है कोई भी व्यक्ति जो accused है जिस जो accused है और उस accused व्यक्ति की जो है trial चलते समय या फिर judgment आते समय क्या हुआ death हो गई तो अगर उसके कोई भी relative है वो क्या करना चारहे है उस accused व्यक्ति की जो है पूरी तरीके से जो भी judgment आया है उसकी appeal को file करना चारहे है तो appeal को file करने के time पर क्या किया जाएगा appeal को file करने के time पर उन relatives के उपर यह obligation है कि अगर वो ऐसा करना चाते हैं तो उनको within 30 days जो है क्या करना होगा application को file करना होता है option D जो है क्या है इसका बिल्कुल सही जबाब है moving ahead next question पर आते हैं 30 days is the correct answer of this question not 60 days next question of fine not exceeding अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है किसी भी judicial magistrate first class ने क्या किया है trial चलाया है trial चलाया है और उसने कितनी जो है किसी भी व्यक्ति के उपर fine लगा दी है जिसकी appeal नहीं की जा सकती तो GM first class के बारे में मैंने आपको बताया था कि अगर 100 रुपे तक का कोई भी क्या 100 रुपे तक का कोई भी fine लगा रहा है judicial magistrate first class तो यह जो है matter किस में आएंगे petty cases में आएंगे और petty cases इन सारे matters पर appeal को allow नहीं किया गया है clear तो यह petty cases वाला भी topic बहुत ज़्यादा important है जहां से हमसे बार-बार repeatedly question पूछे जाते है तो चलिए एक बार मैं आपको इनके detailed discussion petty cases का बता देता हूँ ठीक कहां पर लिखा गया है 376 CRPC में लिखा गया है no appeal in the petty cases छोटे मामलो में appeal नहीं होगी ठीक तो यह बात कहां लिखी गई है 376 में लिखी गई है this section number is also important for the JLO prospective यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि आप से section number से भी question पूछा जा रहा है अब अगर हम इसको bifurcate करके जल्दी जल्दी पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि अगर कोई भी high quote क्या कर रहा है sentence provide कर रहा है कितने दिन की 6 महीने की तो चार्ट बनाते जाएए फटावट फटावट से यहां पर clause 1 क्या गह रहा है अगर high quote punishment दे रहा है ऐसे नहीं एक मिनट high quote अगर punishment दे रहा है क्या कर रहा है high quote अगर punishment दे रहा है कितने की wait हाई कोट अगर six month की punishment दे रहा है plus हमारे उपर क्या लगा रहा है six month की punishment दी और उसने जो है fine impose किया ठीक कितने का one thousand रुपीज का एक हजार से जादा का नहीं ठीक up to लिख देते हैं तो समझ जाओगे आप लोग up to one thousand रुपीज का क्या कर रहा है अगर किसी भी हाई कोट ने trial चलाने के बाद में क्या किया है punishment provide की है किसी भी व्यक्ति को तो इस में जो भी agreed party है उसके पास अधिकार नहीं है कि वो अपनी appeal को आगे supreme court में ले कर जा सके ठीक क्योंकि ये जो है क्या बार लगा रहा है 376 section जो है petty offenses में ठीक दूसरी यहाँ पर important बात बताई गई है क्या कि अगर कोई भी court of session या metropolitan magistrate कोई भी sentence दे रहे हैं जिसमें क्या कहते हैं तीन महीने की punishment दी जा रही है या फिर 200 पे तक का fine लगाया जा रहा है अब देखो not exceeding का मतलब है अगर 6 महीने से ज़्यादा exceed कर जाएगी ना high court की punishment तो उस पर जो है parties के पास अधिकार है कि अग्रीब party supreme court में appeal लेके चला जाए ऐसे ही यहाँ बताया है court of session और metropolitan magistrate क्या करेंगे अगर 3 मंथ तक की up to ये क्या कर सकते हैं बस 3 मंथ तक की punishment दे सकते हैं पिलस इसके बाद 200 रुपे का fine impose कर रहे हैं और ये भी क्या है अगर इससे ज़्यादा यहाँ पर समझने की कोशिश करना अगर court of session or magistrate metropolitan magistrate 3 महीने से ज़्यादा की सजा दे रहे हैं या फिर 200 रुपे से ज़्यादा का fine चिपका रहे हैं तो इस seat limit बताई गई है कि मतलब अगर इतनी रखी गई है इससे कम रखी गई तब जो है patty offenses का section 376 लागू होगा और उन पार्टियों के पास क्या कोई भी appeal में जाने का अधिकार नहीं होगा तीसरे clause में क्या बताया गया है तो ये clause के आगे बहुत ही जादा important चीज़े है तीसरे में बताया गया है आपको कि where a magistrate of first class passes only a sentence of five next मतलब not मतलब 100 रुपे से जादा का fine नहीं होना चाहिए तो यहाँ पर क्या बताया magistrate जो first class है GM first class judicial magistrate first class अगर आपके उपर fine impose कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ कितने रुपे का सिर्फ और सिर्फ 100 रुपीज का ठीक 100 रुपीज का अगर fine impose कर रहे हैं तो आप उसके खिलाफ कोई भी appeal लेकर नहीं जा सकते इस चार्ट को बना लीजिए 376 का पूरा जो है confuse नहीं होना है ठीक इस चार्ट से answer कराना बिल्कुल सही answer दे पाओगे clear तो option A इसका क्या है option A is the correct answer of this question clear clear हो गया भाई आज class लेने का मन नहीं था तवियत खराब थी लेकिन फिर इसी वहे से लग रहा होगा कि आज मेरा momentum उस level का नहीं है बच्चे लिख रहे हैं सर आज आपको क्या हो गया है clear है boss ठीक इस वज़े से इतना high tempo और high pitch पे नहीं पढ़ा रहा है ठीक है लेकिन tension मतलो समझ में आ रहा है ना अभी तक सिर्फ appeal ही पढ़ा रहा हूं जो जहां जहां से question बनेगा JLO के लिए वह मैं आपको बताता जा रहा हूं डेली होती है सोजता जी पूछ रही है डेली होती है मेरी class हाँ बेटा डेली होती है छे से साथ चलो next question पर आते है next question है which one of the following section of CRPC deals with the high court power of revision ठीक अब यहां पर आपको एक section और इसमें रह रहा है अभी मैं बता दूँगा ठीक है अभी मैं बता दूँगा कौन कौन से section appeal में आपको पढ़ने है और कहा कहा से question बनता है यतने जो चीज़े मैंने appeal के बारे में अब तक के एक गंटे की class में बताए हैं तो याद रखना यह appeal के सबसे most important part हैं और यहां से आपको 8 से 10 question जेलो में मिल सकते हैं जो कि repeatedly पूछे जा रहे हैं अब पूछ रहा है आप से के high court की revision करने की power हमें किस section में provide की गई है अब revision 395 से start हो जाता है और यहां पर आप देखोगे कि 405 तक चलेगा तो court of session कब revision करेगी कब जो है high court revision करेगा यह सारी चीज़े हमको बताई गई है अब इनको क्या करना है इनके section numbers को आपको याद कर लेना है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा important है ठीक तो अब यहां पर हमसे पूछ रहा है कि high court की revision करने की power मतलब पुनर रिक्षण करने की power जो है कहां पर provide की गई है section 401 CRPC का हमें revision के बारे में बताता है तो option number B is the correct answer of this question clear ऐसे नहीं समझ में आएगा आप लोगों को मैं एक बट बेरेक्ट खोल लो CRPC का शायद खोल के ही बैठे होगे बेरेक्ट खोल के बैठे हो सारे लोग CRPC का बैठे हो न बैठे हो तो फिर चलो अब करो start इसको चैप्टर नमबर 29 कौन सा चैप्टर है 29 अपील के बारे में बात करता है 272 important section है 274 important section है ठीक प्ली ओफ गिल्ट पर कहां कहां अपील नहीं होगी इसको रीड कर लेना एक बार ठीक 276 पड़ा दिया detail में उसके बाद अपील in case of equitable 278 important है ठीक इसके बाद में आपका ठीक कोई भी जो है क्या section इतना important नहीं है last में आपका आजाता है के summary dismissal appeal यह 284 याद कर लेना एक बार मतलब इसका peripheral view ले लेना और इसके बाद आपका आजाएगा यहाँ पर देखो यह वाला 200 इसके आगे है शायद इसके आगे एक second इसके बाद में आपका directly 200-394 अवेटमेंट ओफ अपील ठीक इसकी जो time duration है वो बहुत ज़्यादा important है ठीक है तो यह 7 section आपको appeal के पार्ट में पढ़ने हैं जिसमेंसे 5 section को मैं आपके लिए cover कर चुका हूँ और आगे करूँगा दो section की bare act reading ले लेना के by chance कहीं खुदाना खास्ता पुवेपर में आ गया तो बाकी जो है बचे हुए जितने भी section है remaining sections का क्या करना है remaining sections का एक बार just reading ठीक just bare reading लेने लिए हैं और bare reading से आपको सारी चीज़ें पता लग जाएंगी is it clear समझ में आ गया ठीक अब ऐसे ही यहां पर आ जाओ नीचे देखो अब यहां से reference chapter number 30 reference की और revision की बात कर रहा है ठीक है reference और revision की बात कर रहा है तो यहां पर समझने वाली बात क्या है कि यहां पर जो section number है revision के concept को reference के concept को मैंने समझा दिया है कि क्या क्या reference में होता है और क्या क्या revision में होता है अभी हिनके questions भी discuss कर लेंगे अब हमारा high quote reference कब कर सकता है یہ question पूछ लिए जाता है high quote reference कब करेगा high quote को हम NORा करकूर हम कब question भेज सकते हैं जब substantive question of law क्या हो substantive question of law होC靖ो रख किसी भी party पढ़ रहा है तो उस case में जो है क्या किया जाएगा reference किया जाएगा high court को reference करके कोई भी जवाब मांगा जा सकता है दूसरा disposal in case of accordance of decision of high court इसके बाद जब हम कोई भी अब समझ लेना क्या क्या समझा रहा हूं इस पूरे chapter को समझा दे रहा हूं यहीं पर ठीक कि सबसे पहले high court म में हम जो है high court से क्या कर सकते हैं high court पर कोई भी question reference के लिए नीचे वाली quotes भेज सकती है और उसके बाद जब high court उस पर अपना reply कर देगा reply करने के बाद 396 में जो भी high court उसका suggestion देगी उस suggestion के basis पर नीचे वाले quote जिसने वो reference का question भेजा था अपने trial को continue करेंगे और उस पर जो record of exercising power of revision अब यहां पर कि revision की power को exercise करने के लिए अब यहां पर सबसे important section आता है session judge power of revision अब यहां heading से ही एक question बनता है कि क्या हमारे session judge और additional session judge के power बस पास power है CRPC में कि वो revision कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं ठीक और revision का concept कहां दिया गया है revision का concept start हो रहा है 397 से कि कब कब revision कराया जाएगा is it clear तो यह question का section number important है उसके बाद दूसरा question आप से revision से repeatedly यह पूछा जाता है कि यहां पर आप जो है assistant session और additional session judge और session judge के पास revision की power है या नहीं CRPC में तो यह दोनों section आपके बहुत ज़्यादा key role play करते है 399 और 400 में आपको बताया गया है उसके बाद आपको पूछा गया है 401 high quote के पास power है revision की ठीक तो यह section अभी मैं आप discuss कर रहा था आपके साथ के high quote के पास revision की absolute power है as per section 401 ठीक clear हूँ इतनी बात बस revision reference से यह वाले sections क्या है एक दो तीन चार पाँच और छे छे section यहां से important है इसके उपर अगर मैं बात करूँ आपसे appeal वाले part में तो appeal वाले part में total 7 sections कितने total 7 section important है जो आपको पढ़ने है और जो मैंने discuss किया है MPCJ का कोई update अभी नहीं है अगर होगा तो मैं आपको बता दूँगा अनौल स्रीवास्तप जी आप काफी देर से comment कर रहे है ठीक है अब इसके बाद में आपको देखने को बिलेगा इसके बाद में हमारा एक और part आ जाता है that is the transfer of criminal cases अब transfer of criminal cases को फटाफट से समझ लो के कै कैसे criminal cases का transfer होता है समझाओं इतनी चीज समझ में आ गई appeal और revision reference clear हो गया yes or no where act को read करना आपकी main responsibility है बाकी जितना concept ओपर था appeal का reference का और revision का वो मैंने आपको समझा दिया है अब आप समझ गए होंगे कि कैसे CRPC में appeal के procedure काम करते है किन-किन matters पर appeal नहीं हो सकती ये एक statutory right है ऐसे ही revision किस-किस के पास है additional और court of session दोनों ही कर सकते है CRPC में high court भी कर सकती है reference का high court को जा सकता है नीच के time पर जब कोई भी question भेजा गया है उपर वाले court को जब तक जवाब नहीं आ जाता उस trial को रोक लिया जाता है और जैसे ही जवाब आएगा उस trial को उसी की तरह continue कर दिया जाएगा ठीक है चलो अब आते है transfer of cases that is the most important और the critical part तो याद रखने वाली चीज क्या है कि बहुत ही जो है सिर्फ 12 मतलब 6 sections में इस सारी चीज़े बता दी गई है 406 बात किसकी करता है Supreme Court की पास power है कि वो जो है cases को transfer कर सकते हैं ठीक अब Supreme Court कब case को transfer करेगा इस चीज का ध्यान रखना hierarchy तो समझते हो Supreme Court of India उसके नीचे क्या होंगे state के various high courts होंगे various high courts बहुत सारे states के high court है तो यहाँ पर क्या बना लो high court बना लो ठीक है diagram से ही समझना उसके बाद high courts में various district courts होते हैं यह हमारे court of session हो गए जो district court हो गए और ऐसे ही इस high court के यह सारे हमारे क्या हो गए court of session हो गए या session judge लिख दो direct ऐसे ही इस high court के session judge हो गए ठीक अब इन session judge के नीचे various छोटे छोटे courts होंगे जिसमें आपका CGM court होगा इसके नीचे आपका judicial magistrate first class का court होगा इसके नीचे आपका judicial magistrate second class का court होगा ठीक और यह hierarchy आपकी इसी तरीके से नीचे हरे courts में आपको देखने को मिलेगी तो यहां पर मैं बना रही रहा हूँ automatically तीन-तीन court आप बना लिजिए के एक आपका CGM का हो गया एक judicial magistrate first class का हो गया एक judicial magistrate second class का हो गया is it clear diagram समझ में आ रहा है यह flow chart समझ में आ रहा है हाँ ना कुछ जवाब मिलेगा यह flow chart समझ मे आया hierarchy supreme court उसके नीचे जितने भी high courts उसके high courts के अंदर आने वाले court of session के अंदर आने वाले CGMs और उसके नीचे judicial magistrate class और judicial magistrate first class clear 6 बजए class start होती है ठीक तो अब यहाँ पर कह रहा है कि अगर कोई भी ऐसा matter है जहाँ पर किसी भी supreme court को लगता है मतलब कि एक high court में जहाँ पर trial चला है और वो high court क्या गयते हैं वहाँ पर parties को threat है कि trial सुचारो रूप से नहीं चल सकता या फिर कोई भी party इतनी strong है जो कि courts को influence कर सकती है या फिर उसका political दबदबा जादा है तो ऐसे cases में supreme court के पास power है कि ऐसे high court से trial को उठाकर कहां बेज देगा दूसरे high court में transfer कर देगा clear क्या कर देगा दूसरे high court में trial को transfer कर देगा ठीक ऐसे ही power of high court to transfer the cases और appeal ठीक यहाँ पर 406 समझ में आ गया हाँ या ना 406 नहीं स जरूरत है क्या अगर supreme court को ऐसा लगता है कि किसी high court में कोई trial pending है और वो trial जो है अच्छी तरीके से नहीं चलाया जा रहागा parties की जो है क्या parties की जान को खत्रा है या फिर evidences या फिर fair trial नहीं चल पा रहा है किसी high court में तो यह supreme court की power है कि उस high court से वो matter उठाएगा चाहे वो appeal क हो या फिर जो है normal high court के original jurisdiction में trial चल रहा हो तो उसको उठाकर दूसरे high court में भेज देगा और उसका वहाँ पर trial कराया जाएगा ठीक ऐसे ही अगर high courts को ऐसा लगता है कि उनके नीचे वाली courts में ठीक अब यहां पर एक समस्या हो राती है कि जब अब देखो यह चीज समझने क कोशिस करना कि एक matter का जो है एक state का matter जब दूसरे state में जा रहा हो ठीक हाई courts तो state wise यह ना जब एक state का matter चाहें वो high court डील कर रही हो या फिर उससे नीचे वाले courts डील कर रहे हो जब दूसरे state में transfer किया जा रहा है तो जो यह jurisdiction होगी वो किसकी होगी वो हमारे supreme court of India की होने व यह high court है और उत्रपिदेश के high court के आगरा district में कहाँ पर आगरा district में एक court of session में trial चल रही है ठीक है court of session में trial चल रही है और उस court of session में trial conduct किया जा रहा है लेकिन हमा parties को ऐसा लगता है कि भाई यह वाला trial ना इस court में नहीं होना चाहिए दूसरे state में होना चाहिए तो उस court of session के trial को अगर दूसरे state के court of session trial में भेजा जा रहा है again I am repeating that is the most important part कि अगर कोई भी हमारा क्या कोई भी high court के नीचे वाला court है और वहाँ पर कोई trial चल रहा है और अगर ऐसा प्रतीत होता है कि वो trial सही से नहीं चल पा रहा तो इस case में क्या किया जाएगा इस case में उस छोटे court के trial को अगर similar दूसरे state के किसी court में transfer किया जाना है तो ये power भी किसके पास है 406 के according हमारे Supreme Court of India के पास में है जब state से state transfer होगा कोई case तो सारे decisions कौन लेगा Supreme Court of India लेने वाली है Is it clear? State to state transfer किसी भी court से उठके जाए court of session का matter हो नीचे वाले court का हो या फिर CGM court का हो अगर दूसरे state में भेजा जा रहा है तो Supreme Court जो है क्या करेगा cases को transfer करने वाला है दूसरी बात बताई गई है power of high court to transfer the cases अगर ऐसा matter है जहां पर एक high court मतलब एक state का matter है ठीक है समझेगा अब इस चीज को अब मैं state to state transfer नहीं करवा रहा हूँ दूसरी बात बता रहा हूँ कि अगर state के अंदर ही किसी भी session court का matter उठाकर दूसरे district के session judge को दिया जा रहा है तो इसको transfer करने की power किसकी होगी इसको transfer करने की power जो high court होगा उसकी होगी state के अंदर एक session court का trial दूसरे session court को भीजा जा रहा है या एक judicial magistrate court का trial दूसरे judicial magistrate दूसरे district के judicial magistrate में भीजा जा रहा है दूसरे judicial magistrate को भीजा जा जा रहा है ठीक है तीसरा सैसन जजज और सैसन जजज के पास पावर है कोट को ट्रांसपर करने की सैसन जजज के नीचे मैंने आपको तीन कोट बताए पहला बताया CGM court judicial magistrate first class judicial magistrate second class ये तीनों ही court मतलब किसी भी session division में एक district के अंदर ठीक है एक district के अंदर जितने भी courts हैं चाहें वो CGM का matter हो judicial magistrate first class का हो या judicial magistrate second class का हो एक magistrate से लेकर उसी district में किसको दूसरे same magistrate को दिया जा रहा है जैसे GM first class का matter उठाया और उसी district के GM first class को दे दिया क्योंकि ऐसा लगा था कि इन सब के सामने fair trial नहीं हो पा रहा है तो ये power किसके पास है अपने ही session में अपने ही district में एक matter को एक से से दूसरे सेर में भेज़ देना एक magistrate से दूसरे magistrate में भेज़ देना ये power होती है किसकी court of session की किसकी power होती है court of session की power होती है तीन चीज़ें समझा दी supreme court की high court की और court of session की क्या-क्या power सोंगी और कब court of session जो है क्या करेगा जब district से एक ही district में ठीक है district judge कौन होगा session judge होगा तो वहाँ पर session judge के ही district में एक court से उठाकर दूसरे court में भेज रहे हैं तब कौन करेगा तब high court करेगा और एक state से उठाकर दूसरे state में transfer किया जा रहा है चाहे matter किसी भी court का हो court of session का हो magistrate judicial magistrate second class का हो first class का हो दूसरा state change होते ही high court के high court से उपर supreme court के पास power है कि state change होते ही सारे decisions वो लेते है clear ठीक तो यह होते है transfer of cases के power और chapter 31 completely मैंने आपको यहाँ पर क्या कर दिया है समझा दिया है ठीक है भाई अब आजाओ questions पर questions पर आजाईए फटाफट से कहां चल रहे थे which one of the following section of criminal procedure court high court power of revision high court की power of revision कहां पर है high court की power of revision है 401 में ठीक session court की power of revision 399 और additional session की 400 में 397 से क्या start होता है revision का concept start होता है उससे पहले 395 396 किसकी बात करते हैं reference की बात करते हैं किसकी बात करते हैं reference की बात करते हैं most important questions हैं यह JLO के जो बार बार में चिल्ला चिल्ला कर आप लोगों को बता रहा हूं moving ahead next question पर आईए the power of supreme court to transfer the criminal case and appeal from one high court to another high court is conferred ठीक तो यहां पर क्या कह रहा है अपरादिक मामलों में और appeal के एक उच्च नियाले से दूसरे उच्च नियालों में इस्तरांतराइड करने वाले सर्वोच नियाले की सक्ति निमलिकित में से दी गई है कहां पर दी गई है एक high court से matter जो है दूसरे high court में transfer किया जाएगा कहां दिया गया है याद हो जाना चाहिए अब तक 406 में कौन करेगा Supreme Court of India करेगी 407 में अगर state से state के अंदर ही transfer किया जा रहा है तो high court करेगा और जो 408 है session court क्या कर रहे है session court जो है अपने ही district में एक matter को दूसरे court को transfer कर रहे है तो वो 408 में किया जाएगा तो option B जो है इसका क्या हो जाएगा धारा 406 is the correct answer of this question clear ये मैंने अभी आपको detail में बता दी है सारी चीजे moving ahead next question पर who may issue warrant for execution of sentence किसी सजा के निस्पादन के लिए warrant कौन जारी कर सकता है देखो अब यहाँ पर आज पढ़ाने का target तो था कि मैं आपको sentences वाला भी करा दूँगा लेकिन अब यहाँ से आगे sentences plus bill plus inherent power of supreme court plus 460 461 अब क्या करेंगे कल की class में करेंगे क्योंकि time खतम हो गया है और मुझे नहीं पता था कि appeal को reference को revision को पढ़ाने में इतना time आप लोगों को लगने वाला है क्योंकि आपका कोई भी response आज की class में नहीं आया और नहीं आपने session को share किया नहीं आपने session को like किया क्योंकि आपको बस ऐसा लग रहा था कि आज sir जो है sir उस pace पर नहीं पढ़ा रहे है लेकिन आज की class में तवियत खरापती फिर भी मैंने class ली और फिर आपको उसी उस pace पर नहीं पढ़ा पाया लेकिन सबसे important बात कि जितनी important चीज़ें थी 304 से लेकर 412 तक सारी चीज़ें मैंने आपको cover करा दी ठीक इसके बाहर ना तो appeal से कुछ पूछा जाएगा इसके बाहर ना आपसे reference से कुछ पूछा जाने वाला ना ही revision से कुछ पूछा जाने वाला ना ही transfer of cases से कोई question बाहर आएगा अब इसको bear act से read कर लेना और जितने मैंने mcqs आज कम कराए हैं लेकिन concept समझाना basic motive था सारा concept आपको पूरी तरीके से समझा दिया गया है clear CRPC का आज जो है class number 15 है और class number 15 में हम बहुत ही important topics को discuss करने वाले हैं मैंने last class में आपको transfer of cases तक सारी चीज़ें पढ़ा दिया था आज most important and most critical part of CRPC से deal करेंगे जहां पर हम bail के concept को समझने वाले हैं bail कितने प्रकार की होती है कौन-कौन bail दे सकता है कब bail नहीं दी जा सकती bail bond क्या होते है bail को कब cancel किया जाएगा और एक anticipatory bail नाम का concept आता है तो वो क्या चीज़ होती है ठीक let's start with the class which section of code of criminal procedure has dealt with the power of high court to commit the sentence of death penalty to the imprisonment of a pregnant woman अब यहां पर क्या कह रहा है दंड प्रक्रिया सहता 1973 की कौन सी धारा सजा देने के उच्च न्याले की सकती से निप्टा गर्वती महला को मौत से लेकर उम्रकैद की सजा दे सकते हैं ठीक section 416, section 411, section 417, section 420 क्या कह रहा है question को समझने की कोशिश करो सबसे पहले बोल रहा है कि अगर कोई भी lady क्या है pregnant है ठीक court दे सकते हैं या फिर high court भी death penalty दे सकता है बस ये तीन ही magistrate eligible है कि death penalty देते हैं इसके बाद supreme court के पास भी ये power होती है कि वो भी जो है कोई भी punishment दे सकते हैं तो अगर किसी भी गर्वती महला को death punishment दी जाती है और उसके death penalty के execution पर death penalty देने के बाद उसकी execution कराई जानी है ठीक है उसकी फासी को जो है कराया जाना है तो ऐसे cases में अगर वो महला गर्वती पाई जाती है मतलब गर्वती पाई जाती है pregnant होती है तो उसकी जो death death imprisonment है death sentence है उसको जो है किसमे life imprisonment में उम्र कैद में बदला जा सकता है क्योंकि जो उससे जुडा हुआ दूसरा क्या है दूसरा बच्चा है उसके care taking के लिए प्लस उसकी जो है उसकी life को impact नहीं हो इसी वज़े से death penalty नहीं दी जाएगी और उस महला की जो है death penalty को life imprisonment में बदल दिया जाएगा ये कौन से section में पावर दी गई है ये पावर दी गई है हमारी section 416 416 of CRPC में चलिए एक बार इसको read करते है 416 बोलता है death sentence on a pregnant woman गर्वती महला की मौत की सजा अगर मौत की सजा पाने वाली महला गर्वती पाई जाती है तो उच्च नियाले उच्च नियाले मतलब हमारा high court ठीक है और सर्वोच नियाले कौन सा होता है supreme court होता है सजा को आज इवन काराबास में बदल देगा तो जो हमारी death penalty होगी गर्वती महला की death penalty को life imprisonment में change कर दिया जाएगा ठीक if a woman sentence to if a woman sentence to death is found to be pregnant the high court shell shell word का इस्तमाल होगा है मतलब यहाँ पर high court के उपर क्या लगाया गया है high court के उपर mandate लगाया गया है mandate समझते हो mandate क्या होता है mandate तो समझते होगे न आप लो mandate मतलब shell word का इस्तमाल यह होता है shell word का इस्तमाल है यहां पर तो high court के ऊपर यह restriction है कि अगर ऐसा कोई case उनके सामने जब भी आएगा तो वो क्या कर पाएंगे वो जो है इस पूरे जो है किसको इस पूरी चीज को क्या commute कर देंगे life imprisonment में clear हुई तनी बात यह question repeatedly हर एक exam में आपको देखने को मिलता है और JLO में भी बिटा यह चिपका हुआ मिलेगा तो याद रखना most important question है आपके CRPC section 416 का clear चलिए ठीक तो option B जो है इसका बिल्कुल सही answer है next question पर आते हैं who may commute sentence ठीक तो यहां पर क्या कह रहा है कि कौन जो है सजा को कम कर सकता है ठीक option A Chief Justice of High Court Chief Justice of India, Appropriate Government और Any Appellate Court उच्च नियाले के मुखनियादीस, भारत के प्रमुखनियादीस, उपक्त सरकार या फिर कोई भी Appellate Court जो है अपिलिया नियाले कर सकता है किसकी commutation of sentence की बात हो रही है, commutation of sentence की जब भी बात उठती है तो 433 CRPC का सबसे ज़्यादा major important role play करता है और यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि अगर किसी के sentence को commute कराया जाना है change कराया जाना है, convert कराया जाना है, या फिर कम कराया जाना है तो यह सारी powers किसको दी गई है appropriate government को दी गई है अब यहाँ पर याद रखने वाली एक सबसे important चीज क्या है याद रखने वाली एक सबसे important चीज यह है कि जब हम appropriate government की बात करते हैं तो इसमें state government and central government, दोनों सरकारे जो है क्या, दोनों ही सरकारे आती है वो कैसे आती है मैं आपको बताता हूँ ठीक है, देखो state government भी आएगी और central government भी आएगी clear तो यहाँ पर जब appropriate word का जो meaning है वो क्या हमारा दोनों ही government से लिया जाता है अगर high court में matter पहुँचा है कहाँ पर high court में matter पहुचा है तो वहाँ पर state government के द्वारा क्या किया जा रहा है representation किया जा रहा है और अगर supreme court में matter है तो central government के द्वारा representation किया जा रहा है या फिर आप यह समझ लीजिए appropriate government दोनों ही हो सकती है कौन सी state government और central government तो कभी-कभी यह पूछ लेता है कि commutation of sentence की जब भी बात करते है CRPC के अंदर तो कौन-कौन सी government empowered है state government, central government दोनों या फिर कोई भी नहीं तो आपको याद रखने वाली बात यह है कि दोनों ही option C ऐसा question आता है तो option C both A and B जो है क्या होगा both A and B is the correct answer और इसका explanation 435 CRPC में देखने को मिलता है is it clear? इतनी चीज़ समझ में आई? मज़ा नहीं आ रहा गया क्लास में हाँ ना का कोई जवाब ना तो कोई fire बना रहा है ना कुछ कर रहा है हाँ कविता जी उस woman को death penalty नहीं मिलेगी उस woman की death penalty को life imprisonment में high court बदल देगा और उसको जो है क्या उम्र कैथ समझते हो उम्र कैथ की सजा दी जाएगी ठीक है? आ रहा है मज़ा? समझ में आ रही है ना चीज़े? देखो मैंने last class में आपको revision, appeal का concept समझाया था most important question है आपके लिए ठीक है? तो आप जो appeal last class अगर आपने नहीं देखी है class number 14 of CRPC तो उसको देख लीजेगा क्योंकि appeal और revision को और reference को मैंने पूरी तरीके से आप सारे लोगों को detail में समझा दिया था ठीक तो इसका जो सही answer है वो है appropriate government option number C is the correct answer सारे लोग क्यों नहीं आएगे? आज class में कल class नहीं लिए ऐसा है इस वैसे ऐसा हो रहा है? कि आप next class नहीं करेंगे सबने पढ़ लिए आपने आपसे बचाओ असी RPC चलिए next question पर आते हैं एक बार commutation of death sentence की बात करें तो 433 का बहुत important role है तो 433 समझ लो सजा कम करने की सकती उपयोक्त सरकार सजा पाए गए व्यक्ति की सहमती के बिना सजा काटी जा सकती है सबसे पहले a sentence of death for any other punishment provided by the Indian Penal Court दूसरा a sentence of life imprisonment for a term not exceeding 14 years, अब देखो यहां पर पहली बात क्या कही गई है the appropriate government without the consent of a person sentence that word is very important और यह question आता है कि जो भी हमारी क्या होगी commutation की power है वो किसको दी गई है वो दी गई है appropriate government को और appropriate government without consultation of accused मतलब जब उनको समझ में आएगा कि ऐसा होना चाहिए तो वो accused person से क्या नहीं करेंगे accused person से कोई भी जो है क्या कोई भी discussion नहीं करेंगे और वो without discussion of जो है जिसको sentence दी गई है उसकी sentence को commute कर देंगे death penalty के case में कोई भी reduce करके Indian penal code में दी गई punishment को किया जा सकता है दूसरा अगर life imprisonment मतलब उम्रकैद की सजा है क्या है उम्रकैद की सजा दी गई है तो उम्रकैद के case में हमें देखने को मिलेगा कि उम्रकैद के case में आपको directly सारी देखने को मिलेगी not exceeding 14 years ठीक तो यहाँ पर अगर उम्रकैद का किसका उम्रकैद का computation किया जा रहा है यह question chip का आएगा बी clause से question हमेशा पूछा जाता जुडी श्री में और पूछा भी जाएगा कि अगर आज इवन कारावास की सजा है तो 14 वर्स से अधिक की अबदी के लिए कारावास या जुरवाना ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है यहाँ पर कह रहा है कि अगर life imprisonment को हम commute कर रहे है मतलब जो हमारी उम्रकैद है उसको हम commute करके कम कर रहे है तो उसको कितना कर सकते है at least 14 years इसमें की जानी ही चाहिए ठीक तो यहाँ से question बनता ही बनता है दूसरी सबसे important बात sentence of rigorous imprisonment for a simple imprisonment for any term which that might have been sentence or a fine अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर rigorous imprisonment rigorous imprisonment तो सबको पता है न rigorous imprisonment कौन सी होती है rigorous imprisonment imprisonment होती है हमारी जहाँ पर आपको punishment के साथ में मतलब jail तो काट नहीं है और वहाँ पर काम भी आपसे कराया जाता है picture में आप लोग देखते होगे तो rigorous imprisonment का basic purpose है कि आपको काम भी कराया जाएगा तो अगर ऐसी कोई punishment दी गई है और उसका commutation कराया जाना है तो वो कैसे कराया जाएगा वो जो है rigorous से simple imprisonment में change किया जा सकता है और simple imprisonment की अगर बात है तो simple imprisonment को जो है किसमे fine में तपदील किया जा सकता है clear तो rigorous imprisonment का मतलब जहाँ पर आपको hard punishment दी गई है और उसमें आपको काम भी कराया जाएगा is it clear 433 समझ में आया appropriate government का meaning दो word से लेते हैं central government और state government ठीक दोनों ही इसमें जो है पूरी तरीके से काम आती है इतनी चीज समझ में आई आप लोगों को ये चारो clause मतलब ABCD 433 के ABCD जो clause है उससे आप से question पूछे जाते हैं is it clear आया तो फटाफट से आर like कर दो session को और share कर दो दी से और फिर हम आगे चलते हैं 433 important है 416 important है इतनी चीजें पूरी समझा चुका हूँ और आपको I hope समझ में भी आ गई होंगी देखो 15-16 गंटे CRPC पढ़ने का main motive यही है कि जो आपका JLO का paper है उसके prospective से कोई भी चीज क्या कोई भी चीज छूटनी नहीं चाहिए ठीक है इसी बज़े से हम detail में पढ़ रहे हैं और पूरा time लेकर एक एक question के साथ sections को discuss कर रहे हैं moving ahead next question in how many years sentence of imprisonment for life can be commuted by the government अब देखो यहाँ पर आपसे पूछा गया है सरकार द्वारा आज इवन कारावास की सजा कितने वर्स तक जो है बदला जा सकता है तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था जो हमारा section 433 का clause number भी है तो वहाँ पर कितना 14 साल तक होनी चाहिए तो 14 वर्स जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा और इस question को अलग से बनाने का purpose यह है कि यहाँ से JLO में यह question चिपका हुआ मिलेगा as it is cut copy paste होने वाला है यहीं से paper में लिख दिया जाएगा तो याद रखिएगा कि यह question हमेशा JLO में पूछा जाता है और पूछा जाता रहेगा कि life imprisonment को commute करके central government या state government या appropriate government कितना कर सकती है 14 वर्स तक कर सकती है is it clear option number C is the correct answer moving ahead next question पर चलते है the power of supreme court to transfer the cases and appeal from one high court to the another high court high court can be exercised under the CRPC on the application of अब देखो यह question मैंने आपको कल के कुक में कराया है transfer of cases की सारी detail आपको मैंने कल के session में समझाई थी तो जितने भी लोगों ने कल के session को नहीं देखा है उनसे यहाँ पर यह पूछना चारा हूँ कि अगर आप इसका अब एक भी बच्चे का गलत answer नहीं आना चाहिए मतलब अगर आपने कल की class नहीं देखी तब ही आप इस question में गलती कर सकते हो वरना इसमें आपकी गलती नहीं होनी चाहिए पूरे transfer 406 से लेकर 412 तक के सारे sections को एक-एक करके मैंने आपको समझा दिया था ठीक तो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है मामलों के इस्थांतरित करने की सरवोच नियाले की सकती और एक उच्च नियाले से दूसरे उच्च नियाले में अपील की जा सकती है निमलिखित के आवेदन पर CRPC के तहद प्रयोग किया जाता है भारत के Solicitor General, भारत के Attorney General एक पार्टी जो रूची रखती है या फिर option number D देखो आर अब भी गलत आंसर कर रहे हो एक high court से किसी matter को दूसरे high court में transfer किया जाना है तो ये जो है क्या application किसके द्वारा लगाई जाएगी एक high court से अगर matter दूसरे high court में जा रहा है एक state से दूसरे state में जा रहा है तो supreme authority कौन है सरवोच नियाले मतलब Supreme Court of India की ये power है कि वो उसको transfer कर सकता है ठीक है लेकिन ये application किसके द्वारा लगाई जाएगी attorney journal of India के द्वारा लगाई जा सकती है दूसरी सबसे important बाद कि जो party interested होती है उस case में वो भी इस application को लगा सकती है क्योंकि यहाँ पर हम matter को transfer क्यों कर रहे है interest of justice के लिए कर रहे है और इसलिए कर रहे है कि एक party जो है उस area में dominating position पर है जहां से उसका trial fairly नहीं हो सकता तो इन दोनों की application पर क्या किया जाएगा भारत के attorney general और एक party की रुचि जो भी है इसके basis पर क्या किया जाएगा application को supreme court में move किया जाएगा और supreme court एक high court से एक state से matter जो है दूसरे high court को दे सकता है यार ये कल कितने detail में समझाया था उसके बाद भी गलत answer आ रहे है it means you are not serious for the classes मैं यहाँ पर आता हूँ और चिला चिला कर आपको समझा के चला जाता हूँ आपको समझना ही नहीं है क्या ऐसी बात है क्या ऐसी बात है क्या बताइए एक एक चीज़ समझा दी थी 406 से 412 बेरेक्ट होल गे illustration के साथ समझाया था तो फिर answer गलत क्यों आ रहे है सारे answer सारे लोग answer देगी नहीं रहे क्या आपको यह पता नहीं था कि आज मैं आपको बेल वाले provisions कराऊंगा या फिर आगे commutation और इन सारे चीज़े कराऊंगा मैंने कल ही बताया था 450 तक मैं कराने की कोशिश करूँगा और 450 तक हम करेंगे यह तो कल के session का question है मैं आज नया बना कर नहीं लाया हूँ चलिए तो आगे चलते हैं next question पर option number D is the correct answer of this question ठीक attorney general और party interested दोनों ही जो है क्या कर सकते हैं दोनों ही application लगा सकते हैं अगर उनको ऐसा लगता है कि जिस भी high court के अंदर या फिर किसी भी high court के subordinate court में उनका case चल रहा है और वहाँ पर जो है उनकी fair hearing नहीं हो सकती तो ऐसे cases में वो जो है application लगा सकते हैं तो ऐसे cases में Supreme Court उनके दूसरे state में matter को transfer कर देता है इसका recently अभी हमने बहुत सारे उधारण देखे हैं moving ahead next question पर आते हैं under the criminal procedure code every warrant for execution of sentence of death may be issued by अपराधिक प्रक्रिया सहें ताके तहत प्रतेक वारंट को किसी भी सजा के निस्पातन इसके द्वारा जारी किया जा सकता है option a the magistrate judge और the magistrate नियाइधीस और magistrate option b successor in office कार रहारले में उत्तरा दिकारी option c either by the judge और magistrate who passed the sentence of successor in the office या तो नियाइधीस या magistrate जिसके जिनके पारित किये नियाइधीस या magistrate द्वारा जिनने पारित किया या उसके उत्तरा अधिकारी के कार्रल है या फिर इस मैंसे उपरुक्त मैंसे कोई नहीं none of the above is the correct answer बताएं फटाफट से सही answer क्या होगा किसकी बात कर रहा है every warrant for the execution of sentence may be issued by हर एक warrant जो है sentence किसका sentence का issued किया जा सकता है कब किया जा सकता है जब जसाब जनोंने वो order पास किया है दूसरा magistrate who passed the sentence or his successor is in office ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है तीन important चीज़े बताई गई है कि अगर कोई भी जो है execution of sentence का warrant issue किया जा रहा है तो किस magistrate के पास किया जाएगा जिस magistrate ने वो जो है order दिया है और अगर वो magistrate सहाब वहाँ पर order देने के बाद उस office को belong नहीं करते ट्रांसपर हो गया है तो जो उनका successor आएगा office में वो कर सकता है और तीसरी सबसे important बात क्या है कि जिनोंने क्या गयते है जिनको वो authority दी गई है ये तीनों ही लोग कर सकते है इसके लाबा कोई भी उसके execution का sentence की execution का warrant issue नहीं कर सकता है तो option C जो है इसका विल्कुल सही जवाब है clear चलिए तो पढ़ लेते हैं 425 को who may issue the warrant every warrant for the execution of sentence may be either may be issued either by the judge or the magistrate who passes the sentence यहां तक पढ़िए पहले क्या कह रहा है कि जो भी judge साहब या फिर magistrate साहब मतलब just साहब या फिर magistrate साहब जिनोंने उस punishment को pass किया है किसी को जो है trial करने के बाद judgment में किसी की punishment pass की गई अब उस punishment का execution कराया जा रहा है क्या कराया जा रहा है execution कराया जा रहा है तो वो नियाइदी जिनों वो just साहब और magistrate साहब जिनोंने क्या गयते हैं order को pass किया था या फिर अगर उनका transfer हो गया है वो office में hold नहीं करके बैटे हैं तो उनका जो successor आएगा कौन उनका जो successor आएगा उनकी कुर्सी पर दूसरा magistrate जो उस court को hold करेगा वो क्या कर सकता है वो जो है और by his successor in office वो जो है क्या कर सकता है warrant issue कर सकता है किसी भी चीज को किस के लिए किसी भी चीज के sentence के execution के लिए is it clear is it clear 425 बहुत ही important है और 425 जो है हमारा यहां पर बहुत ज्यादा important role play करता है यहां JLO में question देखने को यहीं से आपको मिलेगा ठीक है चलिए अब चलते है next question पर execution of sentence of death can be postponed in the case of अब क्या गह रहे हैं कि death penalty को कब postponed किया जा सकता है मिरत्युडंड की सजा को इस्तगित किया जा सकता है बताए मिरत्युडंड की सजा को कब इस्तगित किया सकता है अभी मैंने पूरा detailed discussion किया है और सारी चीजे समझाई है अब आपको English और Hindi वालों को यह question पढ़ना है और इसका सही जबाब देना है what is the correct answer of this question यहाँ पर आपको यह बताना है बहुत ध्यान से question पढ़ना जान उज के यह question मैंने आपके लिए यहाँ पर बनाया है बहुत छोटी छोटी माइनूट बारीकियों से यह question आपको देखने को मिलेगा छोटे छोटे changes हैं सारी चीजे सेम देखने को मिलेंगी लेकिन आपको क्या करना है सही answer इस question का देना है बताइए possibility of appeal in the high court and not in the case of pregnant woman ठीक है क्या यह option सही है उससे उपर है possibility of appeal in the supreme court in case of pregnant woman option A possibility of continuation in special court option B option D possibility of confirmation of the session court क्या answer सही होगा इसका गर्वबती महला का मामला यह तो मुझे पता है लेकिन option बताइए very nice सभी सही जवाब दे रहे हैं बहुत अच्छे 416 ढ़ंग से पढ़ाया था बिलकुल सही possibility of appeal in supreme court in the case of pregnant woman option number B जो है क्या हो जाएगा B इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा अब आप कहोगे C सही जवाब क्यों नहीं है possibility of appeal in high court and not in the case of pregnant woman तो यहाँ पर case pregnant woman का नहीं है इस वैसे यह गलत हो गया confirmation of sentence of court यह भी गलत है और possibility of continuation of special court यह भी जो है क्या है गलत option है तो B जो है इसका क्या है B is the correct answer of this question clear चलिए next question पर आते हैं next question है हमारा in the bailable offense the bail is to be granted as a matter of right now we are going for the 437, 438, 439 और यह most important part है most important part जहाँ पर bail के provision शुरू हुर है अब bail को शुरू करने से पहले एक minute मैं आपसे कोई बातचीत करना चाता हूँ उस बातचीत पर आते हैं constitution of India की सारी classes आपने देख ली है constitution of India की सारी classes आप लोगों ने देख ली है constitution की सारी classes देख ली है paper 1 जेलो को तयार कर ली आए हाँ या ना नहीं देखी है songs with खुशी ओके नहीं देखी है फिर constitution का जेलो का paper ready हो गया आप लोगों का अभी start करी है ओके विकास जी कोई दिक्कत नहीं है भहुत सारे लोग है जिनों नहीं देखी है ठीक है नहीं देखी है कोई फरक नहीं पड़ता अब हम क्या करते हैं मैं आपको एक strategy बता रहा हूँ constitution of India का bear act Sunday को 9 बजे मेरे साथ लेकर बैठना है क्योंकि Sunday को मैं आपकी 10 घंटे की constitution की class लेकर आ रहा हूँ और उसमें JLO के perspective से एक एक चीज को पढ़ाऊंगा और जो भी important cases हैं वो करने वाले हैं important maxim हैं वो करने वाले हैं important question जो JLO को आएंगे वो करने वाले हैं और 10 घंटे में क्या 10 घंटे में Sunday को आपको 9 बजे से लेकर रात को 7 बजे तक कुछ नहीं करना है सिर्फ constitution पढ़ना है आपका 10 घंटे में पहला paper आप उसके बाद किसी भी JLO के previous year paper लगा लेना किसी भी JLO के questions लगा लेना कहीं से और अगर आप 50 number में से 40 से ज़्यादा number नहीं score कर रहे हो हो 45 स्कोर नहीं कर रहे हो उस class के बाद तो ये मेरी assurance है क्योंकि जिनोंने मेरे साथ 12 घंटे में constitution किया था उनको ये बात पता है कि मैंने constitution कैसा पढ़ाया है और CRPC में कितने detail में आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ करना क्या है Saturday की night को एक बार constitution के bear act से अपनी जो है क्या अपनी सारी चीजों को peripheral view के साथ पढ़ लेना है कौन सा article किस बारे में बात करता है कौन सी चीजें किस के बारे में बात करती है कल ये class मैं आपके लिए सुबा आते ही schedule करा दूँगा तो Friday Saturday दो दिन ये class आपको चैनल पर दिखती रहेगी और सारे लोग उसको जाकर like करेंगे जिससे कि जब वो 9 बजे संडे को शुरू हो तो आपके पास official notification जा सके कि आपकी class start हो चुकी है 10 घंटे लगातार पूरा constitution starting से start करेंगे historical background से और last article तक with preamble का explanation 15 का explanation each and everything तो JLO का पहला paper आपका cover हो जाएगा संडे को 9 बजे से हम लोग इसको start करने वाले है clear पक्का कल ही class को schedule करा दूँगा प्रीति और Saturday को जब मैं CRPC की CPC की पहली class लोगा उस दिन आपको बताऊँगा कि आपको क्या करके रखना है और कैसे constitution मेरे साथ complete करना है तो जिन लोगों ने class नहीं की है और जिनोंने मेरी कॉंस्टि की classes कर ली है उनके लिए double benefit होने वाला है क्योंकि आप एक ही दिन में पूरा constitution मेरे साथ क्या करने वाले है revise करने वाले है तो कल की कल साम की class से पहले constitution की class आपकी जो है 9 बजे study IQ YouTube channel पर मैं class को start करूँगा और लगबग साम को 7 बजे तक हम ये सारी चीजे करेंगे जहां पर पूरे संविदान को चाहें judiciary के perspective से चाहें जो है क्या हमारे JLO के perspective से और ये class English और Hindi दोनों ही students के लिए होने वाली है question format में हर एक चीज को हम complete कर डालेंगे JLO का paper करीब आ रहा है तो हमको क्या गरना है JLO का paper जैसे जैसे नजदी करता जा रहा है हमको अपनी strategies को बढाता जाना है और हमें जो भी हम इतने दिनों से करते आ रहे हैं जैसे constitution कर लिया 12 गंटे में अब उसकी जो है इतनी sitting capacity नहीं है तो आप break ले लेके कर सकते हो लेकिन मेरी पढ़ाने की इतनी चमता है कि मैं आपको 9 गंटे लगातार पढ़ाऊंगा और लगातार जो है मैं आपको इस class को रोकने वाला नहीं हूँ Sunday का दिन जो है free रहेगा और आप सब लो Constitution of India को ही मेरे साथ करेंगे मैं एक दिन में पूरा Constitution कंप्लीट करा दूँगा ठीक है नहीं है जो लोग दो गंटे देख पाए दो गंटे जुड़ जाना फिर दो गंटे में अपना नहादो के खाना खाके फिर मन करे पढ़ने बैट जाना एक दिन अगर साथ गंटे बैट जाओगे तो जे लो का पहला पेपर आपका क्या होगा आपका complete हो जाएगा ठीक है हाँ ये सबसे अच्छी स्ट्रेटजी है प्रेंका जी ने का है घूम कर क्लास कर लेंगे या दर दर जाकर क्लास कर लेंगे अपने जो है क्या सुनना ही तो है और समझना है ठीक है क्यों नहीं है बेर एक्ट लेकर बैठना एक एक छोटी छोटी पॉइंट जो लिखवाऊंगा वो लिखते जाना उसके बाद ऐसा constitution हो जाएगा कि कोई भी कहीं से सवाल पूछ ले हमेशा याद रहेगा कि इसका जमानती अपराद में जमानत के मामले के रूप में दी जाती है तो कौन सा सही है कौन कौन देता है पुलिस ओफिसर दी कोट दी ओफिसर बोथ पुलिस ओफिसर एंड दी कोट दी एग्जीक्यूटिव मजस्ट्रेट बेल इन बेलेवल कॉफेंस पूरा कंपलीट करा ठीक तो संडे को 9 बजे कोई भी मिस नहीं करेगा इस क्लास को अब आ जाओ अपने बेल के प्रोविजन्स पर बहुत बड़ा सेक्शन है बेल का जो हमको यहाँ पर पढ़ना होता है 436 बात करता है कि अगर किसी भी व्यक्ती ने बेलेवल ओफेंस किया है ठीक अब बेलेव हैं या नहीं वो जो है schedule 1 of CRPC को खोल के check कर लीजेगा और अगर 436 के according क्या कहा गया है कि ऐसा कोई अपराद जो के बेलेवल है जिसी भी person ने commit किया है तो उसका अधिकार है 436 के according कि वो जो है अपनी बेल को as a matter of right grant करा सकता है और यह बेल किसके द्वारा grant की जा सकती है यह जो है क्या कहते है आपके किसके द्वारा की जा सकती है दो व्यक्तियों के द्वारा की जा सकती है जो police officer होगा हमारे case का या फिर जिस भी court के सामने matter चल रहा होगा वो दोनों ही police अधिकारी या फिर नियाएक magistrate दोनों ही क्या कर सकते है 436 के according बेलेवल cases में बेल को grant कर सकते है clear तो तीन question यहां से बन गए 436 बात किसके बारे में करता है बेलेवल offenses में बेल as a matter of right है या नहीं उसके बाद कौन-कौन बेल को grant कर सकता है police officer कर पाएगा और हमारा कौन कर पाएगा court कर पाएगा जहां पर वो trial चल रहा है ठीक तो इन यह 4 question 436 से सबसे ज्यादा important है let's read with the section 436 CRPC in what cases bail to be taken clause 1 when any person other than a person accused of non-vailable offenses is arrested अब देखो यहां पर क्या कह रहा है अब देखो इसमें हमारे negative connotation के साथ इस section की starting की गई है कि अगर कोई भी व्यक्ति है any person का use हुआ है जिसने कौन सा crime किया है non-vailable offense को commit नहीं किया है legislature चाहता तो यहां पर available offense भी लिख सकता था लेकिन उन्होंने non-vailable offense को highlight किया है कि ऐसे लोग जो के किसी भी non-vailable offense में अपराद नहीं किये हैं मतलब non-vailable offense उन्होंने नहीं commit किया है और उनका arrest या detention किया गया है without the warrant by an officer in charge of police station और उन सारे लोगों को क्या किया गया यार देखो लिखते जाना bear act में स बहुत सारी चीज़े बता रहा हूं बहुत सारे कोशन इससे बनते हैं ठीक है उनको arrest किया गया है या detain किया गया है किसके द्वारा officer in charge of police station के द्वारा that word is most important ठीक without warrant किसी भी जो है warrant के जारी किये ठीक तो इस case में or appears or is brought before the court और उनको arrest करने के बाद में police station में रख लिया या फिर जो है judicial magistrate के सामने लाया गया ठीक है and is prepared at any time while in the custody of such officer or any stage of the proceeding before such court or to give bail such person shall be released on bail यहाँ पर क्या बोल रहा है यहाँ पर बोल रहा है कि अगर उसको police station में रखा गया है ठीक है किसी भी व्यक्ति को जिरिस ने bailable offense किया है उसको police ने arrest किया arrest करने के बाद में उसको police station में बिठा कर रखा तो इस case में उसका अधिकार है कि वो as a matter of right क्या कर सकता है as a matter of right जो है क्या ले सकता है किसको हमारे as a matter of right जो है किसको bail ले सकता है किस से जिस भी officer in charge of police station ने उसको arrest किया है उससे ठीक है या फिर दूसरी condition क्या बताईए देखो यहाँ पर ना bifurcate करकर करके पढ़ना है लेकिन यह एक sequence हो गया दूसरा sequence यहाँ पर क्या निकल के आ रहा है second sequence की बात कर रहे है अगर arrest करने के बाद court के सामने ले जाया गया और court ने देखा कि bailable offense है without warrant arrest करके लाए है तो ऐसे cases में वो व्यक्ति क्या कर सकता है अपने bail को जो है 436 के right को exercise करते हुए court से भी अपनी bail करा सकता है is it clear is it clear समझ में आया समझ में आया हाँ ना नहीं समझे सर दुबारा चाहिए समझ गए आगे चलिए कुछ reply reply नहीं करते हो ना तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं खामा खाम बोल रहा हूं आप लोगों का जोगा क्या करते हैं इंट्रेस्ट नहीं बन रहा है ऐसा मुझे समझ में आया ठीक चलो लाइक कर दो इसी बात पर फटाफट से लाइक कर दो सेशन को चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट कोस्टन पर जो रिडिक्शन टू ग्रांट एंटिस्पेट्री बेल वेस्ट बेद चीफ जुडिशल मजेस्टेट कोट ऑप्सेशन ओनली हाई कोट ऑप्शन बी बोथ बी एंड सी अग्रिम जमानत देने का अधिकारिक छेत्र नेहित है मुख्य नियाले मजेस्टेट केवल सत्र निया अगर ऐसा कोई मैटर है जहां पर किसी भी परसन को ठीक है किसी भी किसको परसन को ऐसा लगता है कि उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा किसी भी मैटर में ठीक है उसका पुलिस आकर अरेस्ट कर लेगी किसी भी मैटर में तो उसके पास अधिकार है कि वह जो है अपने दो नि exercise किया जाए अभी हमने पढ़ा है 436 कि bailable offenses में हम किस किस से bail ले सकते हैं 437 non-bailable cases में bail मिलेगी या नहीं और 438 बात करता है anticipatory bail की जो कि अग्रिम जमानत बोली जाती है ठीक है और 439 बात करता है cancellation of bail के बारे में ठीक है तो ये चार section इस तरीके से आपको याद होने चाहिए क्योंकि index based question भी jailo में आपको देखने को मिल सकता है तो ऐसे matter जहाँ पर किसी भी व्यक्ति को लगता है कि उसके उपर कोई ऐसा case हुआ है जहाँ पर police आकर उसको arrest कर सकती है तो उसके पास अधिकार है कि वो arrest होने से पहले police के आने से पहले कहा जाएगा 438 में जाएगा और 438 में जाने के बाद court of session से या high court से दरख्वास्त करेगा कि मैं अग्रिम जमानत लेना चाहता हूँ और अगर court of session और high court उसको anticipatory bill दे देते हैं तो police officer का उसको arrest करने का अधिकार क्या होता है पूरी तरीके से completely खत्म हो जाता है ठीक तो यहाँ पर इस question का सही जबाब क्या हो जाएगा option number D हो जाएगा एक बार 438 को हम जो है detail में read भी करेंगे गिरफतारी की आसंका वाले व्यक्ति को जमानत का मिर्देश जब किसी व्यक्ति के पास यह है विश्वास करने का कारण हो कि उसे गेर जमानती अपराद करने के आरोप में गिरफतार किया जा सकता है इतना पढ़िए पहले किस के बारे में किसी भी व्यक्ति ने कौन सा offense किया है नॉन बेलेबिल ऑफेंस अगर कमिट किया है या फिर उसको ऐसा लगता है कि नॉन बेलेबिल ऑफेंस के उसके उपर जो है चार्जस लगाए गये हैं एक्क्विजिशन लगाए गये हैं तो ऐसे case में अगर व्यक्ति को लग रहा है कि पुलिस आकर उसको arrest कर लेगी तो उसके पास 438 की पावस को exercise करने का अधिकार है moving ahead तो इस धारा के तयत निर्देश के लिए उच्च नियाले या सत्र नियाले में आवेधन कर सकता है दूसरा point क्या बताया गया पहला तो यह बता दिया गया तो अगर उसको ऐसा लग रहा है कि arrest कर लिया जाएगा तो उसके पास अधिकार है कि वो high court में जाए या फिर court of session में जाए कि आवेधन कर दे 438 में किसका अग्रिम जमानत का या फिर जो है किसका anticipatory bill का और वह अदालत यद उचित समझे निर्देश दे सकती है ऐसी गिरफतारी की इस्तिती में उसे जमानत पर रहा कर दिया जाएगा अब इसमें क्या होगा anticipatory bill लेकर भाई साब बैठे हुए है police officer पहुचे उन्होंने का कि आपको arrest करना है क्योंकि आपके against में complaint आई है थीक तो यहां पर आपको देखने को मिलता है कि आपके against में complaint आई है तो उसमें क्या किया जाएगा उसमें जो है एक सकंड बोलते बोलते ठग गया नगRI तो उसमें जो है आपको देखने को मिलेगा वहीं से स्टार्ट करते हैं तो उसमें जो है आपको देखने को मिलेगा कि वो अपनी anticipatory bill को लेके बैठा हुआ है और anticipatory bill के application को police officer को दिखाएगा और नमस्ते गरेगा कि आप जाएए मेरे पास anticipatory bail पहले से ही है यही right है हमारे किसका व्यक्ति का ठीक तो यहाँ पर आपको simple यह चीजें बताई गई है लेकिन जब भी हमारा कोई भी high court या फिर court of session किसी को anticipatory bail देता है क्या अग्रिम जमानत देता है तो वहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि आ क्या condition है जो anticipatory bail देते समयं accused से sign कराई जाएंगी वो इसी section के sub clause 2 में हमको बताई गई है ठीक तो पहली condition क्या कह रहा है पहली condition कह रहा है कि एक condition that the person shall make himself available for the interrogation by the police officer as when required ठीक तो अगर किसी भी व्यक्ति को anticipatory bail दी गई है अग्रिम जमानत दी गई है high court या court of session के द्वारा तो उस व्यक्ति से यह कहा जाएगा कि जब भी आपको police interrogation के लिए बुलाएगी investigation के लिए बुलाएगी तो आपको police के पास जाना ही जाना पड़ेगा is it clear दूसरी condition a condition that the person shall not directly or indirectly make any inducement threat or promise to any person acquainted with the fact of the case so as to disquest him for disclosing the fact court or any police officer या फिर उसके उपर ये भी condition लगाई जाएगी कि अगर जिस इंसान को anticipatory bail दी गई है उस पर क्या कर सके ओ जो है किसी भी witness को या फिर ऐसे लोगों से कोई भी क्या डरा धमका कर कुछ भी नहीं करने की कोशिस करेगा जहां पर वो व्यक्ति जो है उस case के respect में कुछ भी जान कारी रखते हैं और इसी basis पर पुलिस वाले क्या करते हैं इसी ground पर इसी threat को protect करने के लिए कि जिसको अगर anticipatory bail मिल रही है उस व्यक्ति की anticipatory bail को रुखवा देते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति क्या करने वाला है ये व्यक्ति जो है क्या हमारे cases में investigation में ख खललडा लेगा प्लस दूसरी important बात आपको यहां पर कि वो जितने भी witnesses हैं या case related matter है उनको जो है क्या bifurcate करने की manipulate करने की कोशेश करेगा ठीक तीसरी important condition a condition that the person shall not leave India without the previous permission of the court कि जिस व्यक्ति को अग्रिम जबानत दी जा रही है वो क्या वो इंडिया को leave नहीं कर सकता much other condition as may be imposed in section 3 of section 437 if the bail were granted under section 137 ठीक तो यहां पर क्या बताया गया है यहां पर आपको बताया गया है simply कि simple बात क्या है simple बात यह है कि जो आपका 437 clause 3 की condition है हमारे impose कराने के लिए वो सारी condition भी क्या की जाएंगी वो सारी condition भी ध्यान में रखी जाएंगी is it clear तो अगर magistrate चाहे जो anticipatory bail दे रहा है उसके पास अधिकार है कि वो क्या कर सकता है anticipatory bail को देने के लिए इन सारी condition को impose कर सकता है इसके अलाबा भी कोई condition impose की जा सकती है ठीक है यह है हमारा section 438 anticipatory bail और इससे जितने भी point बनते थे वो मैं आपके साथ discuss कर चुका हूँ एक-एक question पर एक-एक section समझा रहा हूँ लेकिन इन से घुमा फिरा के यही question पूछे जाएंगे आपसे जो मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ पर्षन की वेल की application सुनके accused person को non available cases में जमानत दी जा सकती है CRPC की case दारा के तैक police अधिकारी रहा कर सकता है गेर जमारती मामले में जमानत पर आरोपी को ठीक 336, 337, 436, 437 बताइए very nice option number D is the correct answer क्या non available cases में भी bail grant की जा सकती है इस पर क्या-क्या condition होंगी एक बार हम read कर लेते हैं इसको भी समझ लेते हैं 2 समझ लिए 3 समझ लिए basically 2 समझ लिए 436, 438 detail में समझ लिए 437 को भी मत छोड़ो यार इसको भी पढ़ा देते हैं English वालों के लिए माफी चाहता हूं translate नहीं हो पाया मतलब मैंने तो किया होगा लेकिन वह save होना रह गया होगा इसके आगे के मिलेंगे ये वाला नहीं हुआ है तो आप हिंदी में समझा रहा हूं उसको समझ लो ठीक है यहां पर क्या कह रहा है when bail may be taken in the case of non-bailable offense ऐसे अपराद जहां पर non-bailable अफरास हुए हैं मतलब गैर जमानती अपराद हुए हैं तो वहां पर भी bail दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती clause 1 when any person accused of or suspected of the commission of non-bailable offense is arrested or detained without warrant by any officer in charge of police station or appears or is brought before the court other than the high court or the court of session he may be released on bail क्या he may be released on bail ठीक तो यहां पर क्या कह रहा है कि non-bailable cases में भी bail दी जा सकती है लेकिन यह bail देने का अधिकार police officer का नहीं होगा यहां पर जो bail grant की जाएगी वह उस accused person को court के सामने ले जाया जाएगा और court decide करेगी कि उसको bail भी दी भी जानी है या नहीं दी जानी is it clear समझ में आया चलिए next question पर आईए under section 428 the period of detention undergoing by the convicted cannot be set off during investigation of the case trial of the case inquiry of the case and other cases 428 के तहित हिरासत में हिरासत की अबदी में दोसी को इस दौरान एक सेकंड बरी नहीं किया जासकता मामले की जांच मामले का परिक्षन मामले की जांच मतलब inquiry देखो यहां पर एक गड़वड हो गई है ठीक investigation को क्या बोलते हैं हिंदी वाले फतावर्ट से बताएं investigation को क्या बोलते हैं कुछ अजीब सा वर्ड है हिंदी वाले बताओ जल्दी से investigation को क्या बोलते हैं फिर कहोगे के सर ने जांची लिख दिया था हिंदी वाला कोई बताएगा comment करके इंगलिश वाले आंसर करो investigation of case, trial of case, inquiry of case and other cases ठीक वेरी नाइस अनवेशन यहाँ अनवेशन सब्द का इस्तमाल होगा ठीक है सही कर दिया काटके बहुत हिंदी वाले बच्चे हैं अच्छा एक बात पूछना चाहरा हूँ ठीक है फिर आगे continue करेंगे एक चीज़ बताओ हिंदी वाले कितने student हैं इस class में जो हिंदी में जे एलो देंगे बताइए raise your hand हिंदी वाले student चालो बहुत सारे लोग है इसका मतलब है न फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रेशियो है चालो तो तो फिर मेरा हिंदी में पढ़ाने का और translate करके लाने का मेनध बिल्कुल सही जा रही है मैं अब में अब तक हिंदी वाले आते भी होंगे या नहीं आते होंगे पढ़ते होंगे मेरी classes पसंद आती होंगी या नहीं आती उनको मेरा समझाया हुआ समझ आता होगा या नहीं आता होगा क्योंकि majorly मैंने अपना हिंदी से English लो कर रखा है तो हिंदी में मेरे को उतनी ही दिक्कत होती है जितनी आपको JLO की हिंदी को जो है क्या ट्रांसलेट करने में हिंदी को रीड करने में बहुत बड़ी दिक्कत होती है वहाँ पर जब हम बात करते हैं किसकी English words की और English words वो भी law के normal हिंदी को translate करके English में कोई भी पढ़ सकता है लेकिन law को English में हिंदी में translate करके English word को इस्तमाल कर जो law के legal words होते हैं इंग्लिस में translate होते हैं वो तो बहुत ही typical होते हैं ठीक है English paper करवा दीज़े बेटा English हिंदी मेरे को आती न तो मैं आपको English हिंदी भी करवा देता law मेरा domain है law में मैं आपको सारी चीज़े कराऊँगा तीनो paper 100% यकीन रखो मेरे पास के मैं आपका jello की Sunday को जो class कराऊँगा ना उसके बाद कोई भी संविधान से कुछ भी पूछ ले आपसे आप जो बताया जाए वो बता देना ठीक है दूसरा हाँ आज हिंदी दिवस है हिंदी दिवस की मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत-बहुत सुपकामना है बिल्कुल करेक्ट हिंदी में sentence बना के आंसर किया है मैंने ठीक है तो हिंदी दिवस की मेरी तरफ से आप लोगों को साथ बहुत-बहुत सुपकामना है और दूसरी सबसे important बात कि Constitution की Sunday वाली class जरूर कर लेना आपको पूरा Constitution of India देखो यार मेरी classes का न एक funda है funda गया है classes को law को याद कराने की कोशिश करते हैं law को याद कैसे किया जता है law को इतनी अच्छी तरीके से और सरल भासा में जो लोगों को bear act से नहीं समझा रहा उसको समझा दो कि उससे कभी भी कोई question कहीं पर भी पूछा जाए तो वो इतना maturity भरा answer दे सके जो bear act पर depend करता हो that is my basic funda of the classes और इसी classes इसी ideology पर मैं आपको पढ़ाता हूँ जब मैं paid classes में भी पढ़ाता हूँ तो कहानी की तरह चीज़ा याद हो जाती है CRPC किस line of action पर काम करती है Islamic law मैं पढ़ाता हूँ Muslim law is my core subject और मेरा favorite area तो Islamic law कैसे चीज़ें चलती है कैसे जब paid मैं पढ़ाता हूँ न तो पूरा law चाहें CPC पढ़ा रहा हूँ चाहें Constitution पढ़ा रहा हूँ चाहें CRPC पढ़ा रहा हूँ चाहें कोई personal law पढ़ा रहा हूँ आपको session wise session याद हो जाएंगी और जब आप किसी भी exam को लिख रहे होगे तो जो important चीज़े मैं बोलता हूँ न यह important है जियलो में चिपका हुआ मिलेगा ये question सच में चिपके हुए मिलेंगे और वहाँ पर मेरी आवाज जब question पढ़ रहे होगे तो कानों में गूजेगी और सही answer आप करके आओगे सुनाली जी कह रही है this is my first class very good कोई बात नहीं जिनकी first class है वो first class को enjoy करें जिनकी आज लगबग मेरा कौन सा lecture है आज मेरा जेलो का मैं आपको बता देता हूँ 15 मां ये और 12 वो मेरा 28 मां lecture है 28 गंटे से मैं आपको जेलो की त्यारी करा रहा हूँ और 15 अक्टूबर तक हम जेलो के सारे subject को करेंगे और आज हमारी second last class है किसकी CRPC की is it clear और जो लोग first class में आए हैं वो भी जो है पूरी तरीके से इसको लें लेकिन आज हिंदी वाले बच्चों ने कर दिया कि जितने English के student पढ़ रहे हैं उतने हिंदी के भी पढ़ रहे हैं दोनों के लिए मैनत करने की जरूवत है चलो ठीक है चलो next question महाँ इस question का answer कर दिया आप लोगो ने अच्छा कर दिया होगा वैसे intelligent लोग हो तो क्या option D other cases में आपको देखने को मिलता है ठीक है तो option number क्या option number D is the correct answer of this question clear 428 section को read कर लिजेगा section इतना important नहीं है ठीक आज 9.15 पर class है आज भाई देखो एक बार एक चीज़ समझ लो constitution of India की 10 घंटे की complete class चाहे जुडीशरी की तियारी कर रहे हो चाहे जे एलो की तियारी कर रहे हो पूरी एक class कब start होगी Sunday morning में 9 a.m ठीक है लगबग 6-7 बजे तक मैं इस class को चलाओंगा और इसमें पूरा constitution क्या पूरा constitution जो है आपको यहाँ पर करा दिया जाएगा clear चलिए तो अब आते हैं next question पर the apex court held that anticipatory bail should be granted only for a limited period यहाँ पर क्या गह रहा है कि anticipate Supreme Court of India ने किस मामली में यह held किया है कि जो anticipatory bail grant की जाएगी वो जो है एक limited time period के लिए होगी ठीक important case है सुनीता देवी वर्सेस state of बिहार नरेश कुमार यादव वर्सेस रागवेंद कुमार सलाउद्दीन वर्सेस state of महरास्ट सिद्धम वर्सेस state of महरास्ट बताइए important case के anticipatory bail limited time के मतलब जो आपकी कौन सी bail है अग्रिम जबानत limited अबदी के लिए दी जाएगी Supreme Court ने held किया है किस case में option number B नरेश कुमार वर्सेस रवेंद्र कुमार के case में तो option number B is the correct answer of this question clear चलिए option number oh sorry sorry option सलाउद्दीन वर्सेस state of महरास्ट का landmark judgment है बातों में ज़्यादा ही मगन हो गए तो question के answer भी भूलने लगे है C is the correct answer सलाउद्दीन वर्सेस state of महरास्ट इसमें honorable Supreme Court ने held किया कि जो anticipatory bail है as per section 438 CRPC के according वो जो है कोई भी court चाहे high court grant करे या फिर court of session grant करे limited period के लिए ही grant की जाएगी the landmark case of this the name of the landmark case is सलाउद्दीन वनाम महरास्ट राज्य ठीक है चलो option C जो है इसका सही answer है लिख लो अपने anticipatory bail के questions पर C is the correct answer ठीक चलो next question पर चलते हैं who may cancel the bail given under section 436 of CRPC by the subordinate courts CRPC की धारा 436 के तहत दी गई जमानत को कौन रद कर सकता है अधनीस्त नियाले द्वारा ठीक है सबसे पहले the court which has given the bail option B high court option C court of session option D both B and C किसकी बात कर रहे है हमारे cancellation of bail की बात हो रही है जो भी 436 में grant की गई है इसको कौन जो है क्या कर सकता है cancel कर सकता है तो आपको पता होना चाहिए यह जो है bail किसके द्वारा option number D जो है हमारा high court और court of session B और C विल्कुल सही जवाब है दोनों के द्वारा किया किया सकती है दोनों के द्वारा cancel की जा सकती है तो option number D is the correct answer let's read with the section 439 बात करता है जमानत के संबंद में उच्च नियाले या सत्र नियाले की विसेज सकतिया अब देखिए यहाँ पर क्या बताया है 439 बता रहा है कि special power of high court and the session court regarding the bail तो जितने उपर section पड़े है उनके जो है क्या है उन सब के father है section 439 कि आप दे सकते हो तो उसको हटा भी सकते हो यह चीज आप से कही गई है तो अब इसको एक बार read करिए एक उच्चने आले या सत्रने आले निर्देश दे सकता है ठीक यह high court or the court of session may direct sub clause 1 that any person accused of an offense in the custody released on bail and if offense is in nature specified in subsection 3 of section 437 जहाँ पर non-bailable cases की बात की गई है may impose any condition which is considered necessary for the purpose of mentioning in that subsection ठीक तो यहाँ पर क्या बताया गया यहाँ पर बताया गया है कि high court और court of session cancel कर सकते हैं जो भी bail allot की गई है 436 में और इनको 437 clause 3 की requirements को ध्यान में रखते हुए यह सारी चीजें करनी है moving ahead B clause क्या कह रहा है कि किसी व्यक्ति को जमानत पर रिहा करते समय magistrate द्वारा लगाई गई किसी भी सर्त को अलग रखा जाए या संसोधित किया जाए ठीक है यहां तक पढ़िए फिर provided that है that any condition imposed by the magistrate when releasing a person on bail set aside modified ठीक provided that the high court or the court of session shall before granting the bail to a person who is accused of an offense which is tribal exclusively by the court of session or which through not so tribal is punishable with the imprisonment for a life give notice of a application for the bail to a public prosecutor unless it is for the reason recorded in writing of the opinion that it is a particular that it is not a particular to give the notice ठीक तो यहां पर क्या है अगर court समझे तो इन सारी चीजों को क्या किया जाए इन सारी चीजों को जो है जो भी bail grant की गई है उनको court of session और high court cancel भी कर सकते हैं जो भी condition imposed की गई थी उनके उपर और वो condition accused द्वारा fulfill नहीं की गई वाइलेट की गई है तो वहां पर क्या किया जा सकता है वहां पर bail को वापस लिया जा सकता है high court or the court of session may direct any person who has been released on bail under this chapter arrested and commit him to the custody तो जितनी भी bail जो है grant की गई है high court और court of session की दौरा या फिर other courts या police officer की दौरा 436 में 437 में उन सबका cancellation high court और court of session कर सकती है जब वो क्या कर रहे होंगे जब वो violate कर रहे होंगे उन conditions के उपर जिस पर bail bond sign कराके उनको रहा किया गया था ठीक है तो यहां पर किसकी power है high court or court of session की power है as per section 439 CRPC के according clear is it clear समझ आया समझ आया वाओ जी चलो next question पर आते है आ गया होगा ऐसे एन order passed by a magistrate under section 446 of a criminal procedure code 1973 is appealable to क्या बात कर रहा है धारा 446 के तहत मजिस्टिट पारित आदेस डंद प्रग्या सहिता 1973 के तहत अपील की जा सकती है session judge district judge high court या फिर supreme court 446 बात किसके बारे में करता है देखते है comment करके सबसे पहले कौन बताएगा 446 is talking about या 446 talks about आरती पूछ रही है कि नहीं आया 439 बात क्या कर रहा है 436 में कोई bail दी गई हूँ bailable offense में 437 में कोई bail दी गई हूँ 437 non-bailable cases में court के दवारा condition sign कराके 438 में high court या court of session ने anticipatory bail को जो है क्या किया anticipatory bail को alert कर दिया अब जितने भी लोग ऊपर के तीनों sections में bail पर छोड़े गए हैं और वो लोग क्या कर रहे हैं जो भी bail bond sign कराया गया था उस bail bond का उलंगन कर रहे हैं जो condition वो लिख कर गए थे कि वो इंडिया से भार नहीं जाएंगे वो किसी भी witness को या case related व्यक्ति को जो है परेशान नहीं करेंगे वो interrogation में जो है क्या करेंगे interrogation में पूरी तरीके से सायोग करेंगे या फिर वो हर date पे court में आएंगे लेकिन वो आ नहीं रहे ये सारी चीजों में से एक भी चीज को violate कर रहे हैं तो 439 की according high court or session court के पास ये अधिकार है कि जिस boil wand पे उनको छोड़ा गया है चाहे 436 में छोड़ा है चाहे 437 में छोड़ा है चाहे 438 में छोड़ा है ठीक है उसको cancel कर दिया जाएगा और उस व्यक्ति को arrest करके दुबारा से jail में डाल दिया जाएगा ये power किसकी है high court or court of session की ये बात करता है section 439 of CRPC ठीक है ठीक अब हो गया clear RTG चलिए यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि 446 के according किस court में जो है bond की appeal की जा सकती है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा session judge इसका सही answer है option number A is the correct answer of this question read just bare act की reading ले लेना 446 की ना 446 A की bare act की क्या करनी है reading ले लेनी है इसकी heading से JLO में question पूछा जा सकता है अंदर से इतना कोई भी question आपसे exam point of view से नहीं पूछा जाएगा लेकिन फिर भी क्या करना पूरी तरीके से एक बार इसको read करके जाना ठीक है moving ahead next question bail amount by a magistrate can be reduced by कह रहे है magistrate कम कर सकता magistrate द्वारा तै की गई जमानत राज से कम कर दी जाती है कब कौन कर सकता है the magistrate himself the chief judicial magistrate the high court or the session court all of the above is the correct answer जो भी हमारी क्या आपको पता है कि एक होता है with security और एक होता है without security ठीक है with security में क्या होता है एक आदमी को security बना के देना पड़ता है कि भाई इसको bail पर Mr. X को कहा जाएगा कि आप अपनी security लेकर आईए security ले आए वो किसको एक हो उन्होंने कहा कि ये मेरी guarantee लेते हैं कि अगर इस bail bond में लिखी हुई किसी भी चीज को क्या किये जाएगा किसी भी चीज को मैं wallet करता हूँ तो आप ये से जवाब पूछ लेना और इस से कोई भी पैसे ले लेना तो कौन सी court जो भी हमारे bail bond में लिखा हुआ amount है उसको reduce कर सकती है या गटा सकती है ये question आपसे यहाँ पर पूछा गया है the magistrate himself, the chief judicial magistrate, the high court and the session court या फिर उप्रोक सभी सारे ही कोट ये सारी चीज़े कर सकते हैं option c high court और session court सारी बस ये सारी चीज़े कर सकते हैं कौन से high court और session court कर सकते हैं बाकी courts जो है ये सारी चीज़े नहीं कर सकते c is the correct answer very good c सही answer है ठीक है मेरे से गलत हो गया option number c मैं एक बार दुबारा repeat कर देता हूँ confuse मत होना important है paper में पूछ लिया जाएगा क्या पूछा जा रहा है यहाँ पर आप से पूछा जा रहा है कौन से question के पूछ गए हाँ यहाँ पर आप से पूछा जा रहा है के bail bond में लिखे हुए amount को reduce करने की power किसकी है तो यह power high court और court of session की है ठीक तो option number c is the correct answer याद रखिएगा most important question है exam के prospect याद रखना 436 से लेकर 446 की जो हमारी superior powers है वो किस-किस के पास है court of session के पास या फिर जो है high court के पास में is it clear option number c is the correct answer of this question moving ahead whether any condition imposed by the magistrate when realizing any person on bail can be set aside or modify if yes by whom which under which provision किसी भी व्यक्ति को जमानत पर रहा करते समय magistrate द्वारा लगाई गई किसी भी सर्त को रद या संसोधित किया जा सकता है अगर हाँ तो किस के द्वारा इस प्रावधान के और किस प्रावधान के तहत ये सारी चीज़ें की जाएंगी ठीक by the high court under section 482 CRPC by the high court and session court under section 439 CRPC by the session court under section 465 CRPC no court can be set aside modification of such condition ठीक हिंदी वाले भी एक बार अच्छे से इसको पढ़ ले कहां भाग गया जैसे ही मैं चलके आता हूँ वो भी अपने आप automatic आगे चलने लगता है ऐसा होता है गया जैसे आप से जो सबसे ज़्यादा चीज महबबत करती हो जैसे ये board मुझसे सबसे ज़्यादा महबबत करता है ठीक है जैसे आप सारे लोग सबसे अधा महबबत जैसे जैसे मैं चलता हूँ वैसे वैसे आप लोग चलने लगते हो ऐसा होता है गया टच है बेटा जैसे हाथ भी लग जाता है तो वो आगे बढ़ जाता है तेखो यहाँ पर आपको पूछा गया है कि कोई भी जो बेल में दी गई है या फिर किस में बेल में उसको set aside बढ़ाया जाना है गटाया जाना है कुछ भी किया जाना है किसके द्वारा किया जाएगा हमारे court of session और high court के द्वारा as per section 439 CRPC के according ठीक तो option number option number B is the correct answer of this question moving ahead next question पर चलते हैं next question क्या है अब यह बताओ judiciary की त्यारी कौन-कौन कर रहा है raise your hand it is a final this is the final call from my side judiciary की त्यारी कौन-कौन कर रहा है hand raise करो उनके लिए सबसे अच्छा और best platform का एक batch बताने जा रहा हूँ अब देखो 450 तक करा दिया मैंने आज आपको ठीक 446 को 446 A को जो है क्या करना है read out करना है आप अपनी side से ठीक है 446 इतको read out करना है कल जो है 451 से लेकर और हम CRPC को नमस्ते करने वाले है ठीक है कल कर देंगे भाई नमस्ते इतने सारे लोग जुडिश्री की त्यारी कर रहे है कल कर देंगे CRPC को नमस्ते 17 गंटे लग गए हमको 16 गंटे CRPC को खत्म करने में लेकिन इन 16 गंटे के बाद I hope आ आप कोई भी question CRPC का गलत नहीं करोगे और जितना मैं समझा सकता था CRPC को मैंने 100% effort लगा दी है आप लोगों को CRPC समझाने के लिए ठीक है अब कल की class के लिए 451 से 484 तैयार करके रखिएगा और major focus रखना 460, 461, 478, 479, 480, 482, 484 ठीक आज हमारा lecture number 16 मतलब class number 60 है जहां पर हम जो है अपने 450 से आगे के सारे sections करने वाले हैं आज वैसे भी last portion है last portion से इतने मतलब question नहीं बनते हैं तो लेट हो गए तो कोई दिक्कत नहीं है पूरा complete करेंगे आज CRPC को और CRPC 1973 की आज आज आपका पूरी second subject JLO का complete हो जाएगा और कल से हम क्या करने वाले हैं कल हम अपना पढ़ने वाले हैं civil procedure code 1908 को तो CPC का bare act आज खरीद लीजेगा अगर हो तो और नहीं है तो मगा के रख लेना कल 6 बजे से जैसे CRPC पूरी तरीके से याद करा दिया है वैसे ही आपको CPC भी याद करा दूँगा ठीक लगबग 15 घंटे लगेंगे और 15 classes लगेंगी हमारे CRPC CPC को समझने में क्योंकि CPC जो है बहुत ही जादा typical और critical concept है in comparison to CRPC CRPC इसलिए पहले करा है क्योंकि बहुत सारे लोगों का interest भी होता है कि हम CRPC को कर लें और यह interesting subject है जब हम CPC की बात करते हैं तो सबसे जादा boring subject law वाले बच्चों को लगता है तो वो है civil procedure code 1908 लेकिन tension नहीं लेनी है जैसे constitution याद किया है वैसे ही CRPC याद करेंगे और कर लिया है वैसे ही CPC को पूरा complete करेंगे फिर उसके बाद Indian evidence act or limitation drafting के questions मैं आपको सारे करा दूँगा आज का पहला question हमारा बहुती important section से आता है सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा इस मैं से आपको जो है सही incorrect statement point out करना है ठीक the period of limitation for taking the cognizance of an offense shall be option A six month if the offense is punishable with fine only option B one year if the offense is punishable for a term not exceeding one year option C three years if the offense is punishable with imprisonment for a term exceeding one year but not exceeding three year option D five year if the offense is punishable with the death imprisonment or the life sentence क्या पूछ रहा है आपसे पूछ रहा है गलत कतन को इंगित करें किसी भी अपराद का संग्यान लेने के लिए परिसीमा की अबदी कितनी होती है यदे अपराद केवल जुर्माने से डंडनी है तो छे महीने एक वर्स तक के अपराद की सजा है तो और पांच वर्स यद अपराद मौट से या फिर आज इवन कारावास से डंडनी है बताईए फटाफट से बहुती easy question है लेकिन important है हमारा सबसे ज़्यादा और 467 से लेकर 472 तक जो हमारे सारे कोगनीजेंस के section है वो हमसे repeatedly जो हर एक exam में पूछे जाते हैं और यहां से आप को सबसे पहले आज के session में cover करेंगे और एक एक चीज करके सारी चीजों को हम जो है क्या करने वाले हैं समझने वाले हैं clear चलिए बताइए option number D is the correct answer कि section की language है यह किस section में लिखा हुआ है CRPC के इन सारे कोगनीजेंस के बारे में और period of limitation के बारे में कोई बता सकता है clear नहीं देख रहा है clear नहीं देख रहा है बाकी लोगों को नहीं देख रहा है या फिर रजनी जी को सिर्फ clear नहीं देख रहा है इतना मुझे पहले कोई confirm कर दे class के starting में ही मैंने आपसे पूछा था board clear नहीं है मेरी voice clear नहीं है तो आप मुझे बता दो सब को दिख रहा है या फिर सिर्फ रजनी जी को नहीं दिख रहा है clear बाकी लोगों को दिख रहा है पहले इसका answer करो फिर question का answer करना जल्दी से बताओ पहले clear है clear है सब कुछ clear है चालो तो फिर रजनी जी आपको क्या करना है अपने YouTube के quality को बड़ा देना है तो आपको clear दिखने लगेगा चालो अब आते हैं हम जो है कोगनी जैंस वाले पार्ट पर 467 से ये कोगनी जैंस का पार्ट शुरू होता है और हमें देखने को मिलता है कि जो 468 है वहाँ पर बताया गया है कि अगर कोई भी crime कमिट हुआ है तो कितने दिन में कोगनी जैंस लिया जा सकता है या फिर उसकी report दर्ज कराई जा सकती है कोगनी जैंस का मतलब कि आपको अपने case को file करने के लिए कितना समय दिया गया है उतने समय में आपको संग्यान लेना है अगर आप उतने समय में संग्यान नहीं ले पाते हैं तो आपको क्या करना होगा आपका case नहीं किया जा सकता जब तक आप 473 में magistrate से जाकर permission नहीं ले लेते तो basically अगर हम इस section की बात करें तो आपको कुछ important चीज़ें पहले इसमें समझनी है और वो important चीज़ें क्या है कि जैसे आप यहां पर suppose करके चलिए कि यहां से जो है क्या आपकी against में offense commit होता है यहां पर क्या हुआ offense commit हुआ offense commit होने के बाद आपके पास जो है right है कि आप उस offense को जाकर police station में जो है report कर सकते हैं तो जैसे ही offense commit हुआ आप तत्काल प्रवाब से police station जाकर अपनी F.I.R. लिखा सकते हैं लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो suppose कीजिए कि ऐसे सारे offenses जो के Indian penal code या फिर other laws में क्या Indian penal code और other laws में जिन में सिर्फ fine देने की punishment है जिन जिन offenses में सिर्फ fine दिया जा सकता है तो जब से आपने offense आपके against में offense commit हुआ है उस दिन से लेकर 6 महीने तक कब तक 6 मन तक का आपका time होगा कि आप क्या कर सकते हो आप जो है पूरी तरीके से criminal case को file कर सकते हो is it clear पहली चीज़ समझ में आई कि अगर हमारे Indian Penal Code या फिर other जो है किसी भी act में offense हुआ है किसी भी व्यक्ति के खिलाब suppose Mr. X ने A के खिलाब कोई offense किया जिसमें सिर्फ और सिर्फ fine लगाया जा सकता है जुरुमाने की जुरुमाने की क्या दी जा सकती है जुरुमाने की punishment दी जा सकती है fine ही impose किया जा सकता है तो उसका जो है कितने दिन में cognigence लिया जाएगा कितने दिन में case फाइल किया जाएगा तो इसकी अबदी होती है 6 महीने 6 महीने तक आपको क्या करना है अपने case को register करा देना है इतनी बात समझ में आई फिर मैं दूसरे point पर चलता हूँ बहुती important section पढ़ा रहा हूँ तो सारे बच्चे एक एक चीज़ को लिखते जाएंगे चार जो है तीन important point है और चौथा आपका सबसे ज़्यादा important है क्लास लेट शुरू हूई है इस वएसे आज छोटी क्लास है ज्यादा questions नहीं बनते लेकिन जितने बनते हैं उतने मैं आपको आज के session में कराने वाला हूँ नहीं आ रहा fire मचाओ एक बार तब ही तो class में मजा आएगा session को like share करतो starting से ही जल्दी से इतने सारे बच्चे live बेठे हुए हैं और 18 ही like आएं क्या मतलब है रोज बतानी परती है ये बात कि like करना है like करना है share करना है share करना है जल्दी से करिये like करिये share करिये फिर दूसरे point पर चलेंगे जल्दी से जल्दी से शेयर कर दो सारे student अभी तक नहीं आये हैं चलो दूसरा important point कि जैसे offense commit हुआ और अगर वो offense हमारा एक साल तक की imprisonment वाला है ऐसे सारे offenses जहां पर एक साल तक की सजा दी जा सकती है तो CRPC कहता है कि जब से offense commit हुआ है उसके संग्यान लेने की या cognigence लेने की जो कितना time period है एक साल की अबदी ही रहने वाली है तो offense commit होने के एक साल तक जो है आप उसको report कर सकते हो और अपना matter आगे बढ़वा सकते हैं तीसरी सबसे important बात क्या है अगर offense तीन साल है सबस्कर यह इसी पर समझ लेते हैं अगर किसी भी offense की सजा तीन years दे रखी है तो उसकी time period कितना होगा उसका time period तीन साल में कोगनीजेंस लिया जा सकता है लेकिन यही CRPC में बताया गया है और इसके respect में इसके respect में क्या अरपिज जी कह रहे हैं कि तून्ड़ा की कुलफी बहुत फेमस है हाँ बिल्कुल सही बात है तून्ड़ा की कुलफी बहुत ज़्यादा फेमस है और वहीं से मैं ब्लॉंक करता हूँ ठीक है तो चलिए यहाँ पर क्या बताया गया है यहाँ पर यह बताया है कि तीन साल में अगर IPC या other किसी भी act में क्या हुआ है other act में पूरी तरीके से offense किया गया है तो उस व्यक्ति के खिलाफ संग्यान लेने की जिसके against में offense हुआ है यार क्या कुलफी वाली बात छेड़ दी टून लाओ कभी सबको खिलवाता हूँ कुलफी तो यहाँ पर क्या कह रहा है चलो क्लास पर फोकस कर ले देखो जब पढ़ा रहा हुआ करूँ तो रिदिम में होता हूँ गरवर की बातें बाद में करेंगे टेलिग्राम ग्रूप पर कर लेना ठीक यहाँ पर major focus रखो क्लास पर be serious because we are dealing with the main important provision of CRPC ठीक है तो यहाँ से question JLO में आएगा तो इसको मजाक में मतलो start करो दुबारा से ठीक 6 महीने तक अगर किसी मतलब IPC या other offense कोई सी भी विक्ति के खिलाफ हो रहा है और 6 महीने तक सिर्फ fine मतलब fine की जो सजा है वो उसमें दी जानी है तो 6 महीने तक आप उसका cognigence ले सकती हो एक साल तक की सजा किसी offense में है तो उसका जो है कितना है एक साल तक का ही पूरी तरीके से जो है cognigence लिया जा सकता है और तीसरी important बात कि तीन साल की अगर बात है तो तीन साल का ही जो है क्या किया जाएगा कोई भी limitation period नहीं होता है unlimited time है आप जो है इस पर कभी भी संग्यान ले सकते हैं ठीक तो अब इस चीज को ध्यान में रखते हुए आपको क्या करना है 468 section को मेरे साथ पढ़ना है ठीक 468 को पढ़ेंगे क्योंकि यहीं पर यह सारी बाते हमारी बताई गई है परिसीमा अबदी बीते जाने के बाद संग्यान लेने पर रोक मतलब क्या कह रहे है बार टू टेकिंग कोगनिजेंस आफ्टर अफ्टर लैप्स ओ पीरड ओफ लिमिटेशन क्लियर चलिए तो अब यहां पर पहला क्लॉस के रहा है इस संदा में अन्यता प्रदान किये गए को छोड़ कर किस परिसीमा अबदी के समापत के बाद उपधारा दो में निस्ट श्रेडी अपराडों का संग्यान नहीं लेगा इसका मतलब क्या हुआ एक्सेप्ट अधर्वाइज प्रोवाइड़ इस वेर इन दी कोड लो स्कॉर्ट शेल टेक दी कॉगनिजेंस ओफ ऑफेंस कैटिग्री स्पेसिफाइड इन सबसेक्शन टू आफ्टर दी एक्सपाइरेशन ओफ पीरड ओफ लिमिटेशन इट मीन्स क्या कह रहा है यहां पर समझाने की कोशिश कर रहा है कि जो सी आर्पी सी के सेक्शन 468 क्लॉस के टू जो भी टाइम पीरड बताया गया है को लेने का उसी क्या होगा सबसे पहला पीरड ओफ लिमिटेशन लिमिटेशन इस उपर तो उसका टोटल छे महीने में आपको cognizance लेना होगा moving ahead clause 2 के sub clause B पर आईए one year if the offense is punishable with the imprisonment not exceeding one year एक वर्स यद अपराद एक वर्स से अधिक की अबदी के कारावास में दंडनी है मतलब एक व्यक्ति के against ऐसा offense हुआ है जिसने वो offense किया है accused person के against में एक ही साल तक का maximum punishment सुनाया जा सकता है तो उस time पर क्या माना जाएगा उस time पर ये माना जाएगा कि आपको पूरी तरीके से एक साल के अंदर उसको क्या करना है उस पर cognizance लेना है तब ही वो case register होगा वरना उस पर registration नहीं माना जाएगा ना ही ये court की power है क्योंकि सब clause 1 ने हमको ये सारी चीज़े पहले ही बता दी है moving ahead तीन साल वाली बात लिखी है तो तीन साल का period of limitation क्या है कि जहां पर punishable 3 years है तो 3 साल का period of limitation कितना होने वाला है तीन वर्स ही होने वाला है इससे अधिक होले वाला नहीं है is it clear तो 3 साल का 3 साल है अब हम इसके 3rd clause को पढ़ते है for the purpose of this section the period of limitation in relation to offense which may be tried together shall be determined with the reference of the offense which is punishable with more than serve punishment as may be prescribed the most serve punishment ठीक तो यहां पर क्या माना गया है कि यहां पर अगर cumulatively हम करते है period of limitation को calculate तब भी इतना ही रहेगा और 3 साल तक 3 साल और उसके बाद में क्या कोई भी limit हमें यहां पर देखने को नहीं मिलती है तो यह है हमारा 468 और इसकी heading से हमसे सबसे ज़्यादा question पूछा जाएगा तो JLO वाले 468 और 467 468 और 469 की heading पर विसेस करके इस question को लेकर ध्यान रखेंगे moving ahead 469 को पढ़ते हैं commencement of period of limitation इस पर question बनते हैं लेकिन मैं आपको directly इसको पढ़ा कर पूरे चीज़े समझाना चाता हूँ कि इसके बाद जितने भी question बने तो आप easily उनको solve कर पाएं फिर इसके बाद हम दुबारा अपने question ओपर आ जाएंगे 468 और 469 is the most important इसी वज़े से इसका detailed discussion हम लोग कर रहे है clear क्या कह रहा है commencement of period of limitation कब commencement period of limitation कब से start माना जाएगा परिशीवा अवदी का प्रारंब किसी अपराद के संबन्द में परिशीवा अवदी का प्रारंब होगी option A अपराद की तारीक पर क्या कह रहा है कि period of limitation start होगा कब जब से offense commit हुआ है उसी दिन से period of limitation क्या हो जाएगा start हो जाएगा clear अच्छा ठीक है आज ही पढ़ा है तो दुबारा पढ़ लेते हैं ठीक है तो क्या कह रहा है जब से क्या होगा जब से offense commit हुआ जिस दिन से offense commit हुआ X ने A के against में कोई offense किया उसी दिन से period of limitation को क्या कर दिया जाएगा start कर दिया जाएगा और उसकी counting start हो जाएगी that is the general provision मतलब section 469 clause 1 sub clause A बात कर रहा है कि जैसे ही offense commit होगा वैसे ही period of limitation start हो जाएगा दूसरा अब देखो यहाँ पर एक और situation बताई गई है इस situation को समझने की कोशिश करिएगा बहुत ही जादा important situation है ठीक तो यहाँ पर क्या कह रहा है यहाँ पर आपसे बताने को कोशिश कर रहा है कि अगर situation ऐसी है clause 1 क्या बता रहा है इसको समझने की कोशिश करो किसी भी Mr. X के against कोई offense commit होता है, तो पहले clause A ने क्या बताया, A ने बताया कि जैसे ही offense commit होगा, वैसे ही क्या माना जाएगा, वैसे ही ये माना जाएगा, कि आपका period of limitation start हो गया है, लेकिन जो है sub clause 1 का sub clause B कह रहा है, कि अगर जिस व्यक्ति के against में offense commit हुआ है, परसन कौन है, जिसने Mr. X के against में क्या किया है, offense commit किया है, तो ये इसका period of limitation start नहीं होगा, कब तक नहीं होगा, जब तक के Mr. X को, या फिर जो police officer है उस case में, उन दोनों में से किसी भी व्यक्ति को पता ना लग जाए, कि offense Mr. A ने किया है, तो जब तक person की identity reveal नहीं होगी, तब तक period of limitation यहाँ पर start नहीं माना जाएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा, कि period of limitation यहाँ पर कब से start होगा, सपोस कीजिए offense 6 महीने पहले commit हुआ, 6 महीने बाद पता चलता है, कि Mr. A ने offense किया था against the X, तो यहाँ पर यह information पुलिस officer को पता लग जाएगी, तो यहाँ से जो है period of limitation क्या हो जाएगा, period of limitation start हो जाएगा, clear? Is it clear? ठीक, तो मतलब अब यह है एक साल का offense था, तो टोटल 16 महीने, मतलब 12 और 6-18 महीने के time में होगा, क्योंकि पता ही 6 महीने बाद चला कि offense किसे ने commit किया था, यही जो है sub clause B में बताया गया है, ठीक? ठीक है? चलिए, अब आते हैं हम जो है sub clause C पर, sub clause C कह रहा है, when it is not known by whom the offense was committed the first day, which the identity of the offender is known to a person aggrieved by the offense, or by the police officer making investigation into the offense, whenever is earlier, ठीक, तो simple सी बात बताई गई है, क्या बताने की कोशिस की जा रही है, जहां यह ग्यात नहीं है, कि अपराद किसके द्वारा किया गया है, पहले दिन से अपरादी की पहचान से, पीडित व्यक्तिया अपराद की जाच करने वाले पुलिस अफीसर को पता नहीं हो, ठीक, दूसरा क्लॉस क्या कह रहा है, इन कंप्यूटिंग दी सैड पीरेट, दी डे फ्रॉम विच सच पीरेट इस तो वी कंप्यूटिट सेल वी एक्सक्लूटेट, ठीक, जिस दिन से ये इंपॉटेंट है, ये कोशन कई बार मेंस में भी आ जाता है, लेकिन JLO में मेंस नहीं होगा, तो याद रखना कि पीरेट ओफ लिमिटेशन को हम कंप्यूट कैसे करते हैं, तो जो हमारा क्या होने वाला है, जो हमारा फर्स्ट जो है, क्या फर्स्ट डे होगा, उसको हम जो है एक्स्क्लूट कर देंगे, उसको उसके अंदर काउंट नहीं किया जाएगा, उसके नेक्स्ट डे से क्या करना है, नेक्स्ट डे से चलिए अब आते हैं हम जो है अपने next question पर अब rapid fire round पर शुरू कर दो और यह इसी से related question है जो मैंने अभी आपको बताए है 468-469 से related question को अब हम rapid fire में करने वाले हैं the court shall take the cognizance of offense punishable with fine only after the period of limitation ठीक after the expiry of period of limitation दो महिने तीन महिने 90 days या फिर छे महिने कोई भी न्याल है दंड प्रक्रिया अपराद का संग्यान नहीं लेगा केवल जुरूमाने के साथ सीमा पर अबदी परिसीमा पर अबदी समापत होने के बाद ठीक है बताएं फटापट से आं पूछ रहे तो fine के respect में कितना time होगा six month is the correct answer जब fine होगी तो period of limitation छे महिने के अंदर हमको case file करना होता है moving ahead next question पर आ जाईए what is the limit of section 468 of CRPC taking the cognizance in the defamation defamation के case में जो है period of limitation कितना माना जाएगा ये आपसे पूछा गया है मानहानी के मामले में संग्यान लेने का छे महिने एक सा या फिर कोई भी limit नहीं होगी जल्दी से बताएं जल्दी जल्दी answer करो इस question का defamation के case की पूछ रहा है defamation के cases में मानान के cases में period of limitation की अबदी कितनी रहती है ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है ठीक तो 3 साल 3 साल is the option c is the correct answer of this question clear moving ahead next question पर चलते है according to section 468 CRPC no court shall take the cognizance of offense punishable with the imprisonment for exceeding not exceeding one year ऐसे सारे अपराद जहां पर जो है केतनी सजा एक साल तक की सजा दी जा सकती है तो उसका period of limitation कितना होगा सिर्फ एक साल होगा ठीक है कौन सा एक साल तक ही हो सकता है ठीक तो option number a इसका जो है क्या हो जाएगा a is the correct answer of this question clear next question the period of limitation to take the cognizance of offense punishable more than 3 years imprisonment of 90 days 1 year 3 year no period of limitation is prescribed ठीक यहां पर क्या गह रहा है ऐसे सारे offense जहां पर 3 साल से ज़्यादा का कारावास दिया जा सकता है उस case में कितना period of limitation यहां पर provide किया गया है यह चीज आपसे यहां पर पूछी जा रही है यार simple question है अभी जो समझाया है उससे एक भी question भार नहीं है तो जल्दी जल्दी answer करिए without any delay तीन साल यहां पर पूछा क्या बेटा तीन साल तक की punishment है तब period of limitation 3 years होने वाला है ठीक है एक साल तक की punishment है तो एक साल होने वाला है और अगर सिर्फ fine ही दिया जा रहा है तो 6 months होने वाला है और तीन साल से ज़्यादा का कोई भी period of limitation हमको prescribed नहीं किया गया है that is the correct answer of this question clear option D इसका सही जबाब है क्या D सही जबाब है C क्यूं दे रहे हो अभी बताया था मैंने कि 3 साल तक की punishment में सिर्फ 3 साल होगा तो C कहां से सही answer हो जाएगा कौन सा सही है D is the correct answer of this question clear चलिए आगे चलते हैं next question पर which section of CRPC authorizes any court to take the cognizance of offense after the expiry of the period of limitation CRPC की कौन सी धारा किस नियाल है की कोई कारवाई करने के लिए upgrade करती है कि अबदी समाप्त होने के बाद भी वो जो है संग्यान ले सकते है 473 468 472 471 473 468 472 471 क्या कौन सा section है बताइए क्यूं गलत हो रहे हैं songs with खुशी क्यूं गलत हो रहे हैं भाई अभी तो मैंने starting में आपको समझाया 468 और 469 उसी से repeatedly question पूछे जा रहे हैं तो गलत क्यूं हो रहे हैं भी answer कर रहे हैं चलो इस question को समझ लो important है आपको नहीं पता होगा तो इसको एक बार मेरे साथ जो है इसका answer read करिए ठीक किसकी बात कर रहा है extension of period of limitation in certain cases ठीक यहां पर जब period of limitation क्या किया गया है period of limitation को खत्म कर दिया गया है कब हमारे section number 468 के according to court के पास एक extended power दी गई है कहां पर section 473 नहीं पढ़ाना किसी ने कल जेनों ने revise किया था उनका भी answer इस पर गलत क्यूं आ रहा है कहां पर दी गई है परिसीमा अबदी के समाप्त किसी भी अपराद का संग्यान ले सकता है यद व्य मामला तथ और परिस्तितियों के संतुष्ट हो के देरी को उचित रूप से समझाया गया या नियाले के हित्मे आवस्सक है या फिर नियाय के हित्मे आवस्सक है इट मीस extension of a period of limitation in certain cases not withstanding anything contained in the foregoing provision of this chapter मतलब पूरे chapter की ही बात कर दी कहां से 467 से लेकर 472 तक जो भी बातें इस chapter में बताए ही गई है ये section क्या कर रहा है इस पूरे ही chapter को override कर रहा है मतलब जो भी पीछे लिखा हुआ है उन सब बातों को ध्यान में रखते हुए और दरकिनार करते हुए इसका ये मतलब ह ठीक any court may take cognizance of offense after the expiration of period of limitation if it is satisfy on the fact and in the circumstances of the case that the delay has been properly explained or that it is necessary so to do in the interest of justice ठीक तो यहां पर क्या यहां पर बताया गया है कि अगर कोई भी इंसान court को satisfy कर दे कि भाई मैं period of limitation के time पर जो जो start हो चुका था मैं उस समय इस कारण की बज़े से जो है क्या नहीं कर पाया इस कारण की बज़े से जो है case नहीं file कर पाया तो मेरे case को अब आप सुन लीजिए तो अगर court इस बात पर satisfy होती है उसके बाद अगर court को ऐसा लगता है कि justice देने के लिए ऐसा किया जाना चाहि तो वो जो है क्या court period of limitation को खत्म होने के बाद भी case को register कर सकती है और जो है accused जो भी victim है उसको justice provide कर सकती है एक बहुत ही famous case था तो case के facts मुझे ध्यान आ रहे हैं लेकिन case का case का नाम नहीं ध्यान आ रहा case के facts ध्यान आ रहे है facts बता देता हूँ एक गाओं में एक गाओं में क्या थे एक गाओं में एक परिवार रहता है suppose कीजिए a b जो है husband wife है और इनके c d e c d जो है दो लड़किया है और e जो है इनका ब्रदर है अब क्या हुआ इस गाओं के जो प्रधान थे उन्होंने जो है इस एक भेहन के साथ जो है रेप किया उसके बाद b से इनका पहले जो इसका भाई था ये जो है इसको अपोस करने के लिए पहुचा इसको जो है मरवा दिया गया उसके बाद जो इसके फादर थे ये जब और अब यहाँ पर तीन लोग बचे एक तो उसकी मदर और दो उसकी 스타 अब इनको इतना डरा धमका दिया गया कि इन्होंने जो है इसको offense को कभी बताया ही नहीं किसी को नहीं बताया क्योंकि दो death उनके घर में पहले हो चुकी थी जो कि इसका जो है क्या कर रहे थे अपोस कर रहे थे तो अब यह police station कभी गए नहीं और नहीं इन्होंने कभी case करने क कोशिश की जब वो जो है प्रदान जी क्या हो गए थे जब प्रदान जी जो है अपने प्रदान की पोस्ट से सरपंच की पोस्ट से हट गए थे election पांस साल बाद या छे साल बाद हुए तब उन्होंने हिम्मत जुटाई ठीक हाँ तारा चंद वाला case है facts च्याद आ रहे है हम वर्सेस तारा चंद वाला case वी और राइट ठीक तो यहाँ पर क्या हुआ इस पर कोट ने हेल्ड किया ओनरेवल सुप्रीम कोट ने के भाई छे साल बाद भी हम इस इंसिडेंट पर संग्यान लेंगे अगर ऐसी घटना घटेत हुई है तो यहाँ पर क्या किया जाएगा और कोट को ऐसा लग रहा हो कि उनको क्या करना है इंटरस्ट ओफ जस्टिस के लिए या फिर जो भी विक्टिम पार्टी है उसके जो है क्या अब सपोर्स करो जिसके साथ ओफेंस हुआ वो कोमा में चला गया अब कोमा से उठे ही भाई सब पांस साल बाद तो क्या उनका प कोट जनरली इन सारी चीजों को एक्सेप्ट कर लेती है तो यह तारा चंद वाला जजमेंट इंपोर्टेंट है पीरेड ऑफ लिमिट सेटिशन और सेक्शन 473 का लिटरल इंटरप्टेशन ओनरेवल सुप्रीम कोट ने इसी में किया था अब इसका जो है इसमें सबसे बड जो है हमारे CRPC में आपको कहीं नहीं मिलेगा ठीक है यहाँ पर आपको यह नहीं दिखेगा कि सरकम्स्टांसिस ऑफ दी फैक्ट एंडी केस को देखकर जुडीशल मजिस्टेट जिसको कॉगनीजेंस लेना है जिसके पास पावर है ठीक है मना लीजी वही क्या करेंगे वही जो है 473 की पावर को exercise करके संग्यान ले सकते हैं is it clear समझ में आ गया मनाली जी का एक question था कि justifiable और reasonable ground क्या होते हैं इस section के according इसका कोई explanation नहीं है code decide करेगी जब भी situation उनके सामने आएगी कि कि किस पर संग्यान लेना है और किस पर cognizance में जितने भी question बनते थे 467 से लेकर 473 तक सारा कवर कर दिया है moving ahead coming to the next point which one of the following section of CRPC provide no judge or magistrate shall try any case in which he is personally interested क्या कह रहा है कि अपरादिक प्रक्रिया सहिता में निम लिखित में से कौन सी धारा है जो बताती है कि कोई भी नियाएदीस या magistrate मुकदमा नहीं चलाएगा जहां पर वो खुद ही उस व्यक्तिगत रूप से उस मुकदमे में रोचे रखता है 478, 477, 479, 481 of CRPC अच्छा मुझे आप बता रहे थे जस्टिफियेबल ग्राउंड क्या होना चाहिए ठीक है थैंक्यू मनाली जी ने बताया तो आप सब लोगों को मनाली जी की वैसे एक पॉइंट और पता चल गया कि जस्टिफियेबल ग्राउंड जो होगा वो मजिस्टेट ही डिसाइड ठीक है चलिए अब आगे आते हैं मुझे लगा आप पूछ रहे थे तो मैंने उसको भी एक्स्प्लेंड कर दिया लेकिन आपने ध्यान दिला दिया तो मैंने इसका भी एक्स्प्लेंशन बच्चों तक पहुँचा दिया ठीक तो यहां पर क्या पूछ रहा है जहां पर 479 इसके बारे में बात करती है moving ahead एक बार 479 को detail में पढ़ेंगे क्योंकि यहां पर यह भी बताया गया है कि magistrate साब खुद या magistrate साब के relative का इसी धारा में लिखा है कि magistrate साब के जो relative होंगे उनका भी case magistrate साब नहीं सुनेंगे इसी वजह से कोई भी civil judge या फिर जो है judicial magistrate पर उनका subject matter में कोई भी dispute जो है क्या होता है कोई भी dispute involved रहता है उस matters को नहीं सुनते है clear चलिए read करते है section 479 in case in which the magistrate or the judge or magistrate personally interested no judge or magistrate shell shell word का इस्तमाल हुआ है मतलब mandate है अगर ऐसी कोई situation उनके सामने आएगी जब वो अपने coat की cheer पर बैठे होंगे तो उनको खुद से ही जो ह deal करना होगा क्योंकि shell word है तो mandate है कि वो जो है deal नहीं कर सकते दूसरा क्या कह रहा है no judge or magistrate shall accept with the permission of the court to which an appeal lies from the court try or commit for a trial any case to or in which he is partly or personally interested and no judge or magistrate shall hear an appeal from any judgment or order passed or made by himself it means यहाँ पर क्या का गया जब तक कि कोई भी magistrate साब या judicial neidies जो है क्या है judicial neidies या फिर magistrate साब अपने ही किसी भी matter को जब तक नहीं सुनेंगे जब तक कि वो अपने appeal at court से permission नहीं ले लेते लेकिन जनरली दोर पर appeal at court भी ऐसे मुद्दों में permission नहीं देती है और दूसरे ही code को जो है matter को transfer कर दिया जाता है ठीक explanation a judge or magistrate shall not be deemed to be a party or personally interested in any case by a reason only in the concern there in a public capacity or by the reason only he is viewed the place in which the offenses alas to be has been committed and any other places in which any other transaction material cases alas to have been occurred in any inquiry in the connection in the case ठीक तो यहाँ पर क्या बोला गया यहाँ पर simple भासा में यह after lodging the FIR नहीं होता है मुहंबद आमीन जी साथ कुछ question पूछना चारहे है कि कोगनी जैंस का जो limitation period है वो कब शुरू होगा जैसे ही offense commit होगा उसी दिन से start हो जाएगा आपके पास यह power है कि आप जाकर इसका कब case register कराना चाते हैं ठीक छे महीने का fine बाला एक साल का एक साल तीन साल का तीन साल होगा ठीक है तो यहाँ पर clearly क्या बताया गया कि अगर ऐसा कोई offense commit हुआ है जहाँ पर तीन साल की क्या है तीन साल की जो है punishment है तो तीन साल का आपका समय है कि आप दसमे महीने में चले जाओ शातमे में चले जाओ पहले दिन चले जाओ या फिर जो है क्या 36 महीने से एक दिन पहले जब 36 महीने complete हो रहे हो एक दिन पहले जाकर भी आप जो है FIR register करा सकते हैं लेकिन य इन से count किया जाएगा यही जो है पहला clause था जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था तो judicial magistrate साब या फिर magistrate साब जो है क्या अपने ही matters को नहीं सुनेंगे अगर उनका थोड़ा सा भी उस matter में interest होता है तो जब तक कि वो अपने appealate court से permission नहीं ले लेते यह बात हमको जो है नहीं है is it clear यह दो section आपको खुद से read करने हैं चलिए आगे चलते हैं next question पर आईए फड़ाफट वे एर एनी magistrate जैज्ज और मजिस्टेट इस personally interested अच्छा यह वही question है लेकिन इसमें आप से पूछा गया है कि उसको permission किस से लेनी है ठीक है इतना सा question है इसको read करने की जरूद नहीं है तो अपने magistrate को खुद ही matter को सुनना है तो वह अपने appellate court से permission लेगा तब ही इसको सुन सकता है clear चलिए आगे चलते हैं next question पर under which one of the following section of criminal procedure court inherent power can be exercised by the high court inherent power कहां पर exercise की जाती है high court के द्वारा सबको पता होगा CRPC में inherent power सिर्फ और सिर्फ हाई कोट इस्तमाल कर सकती है लेकिन CPC में court of session और high court दोनों के पास ही क्या होता है पूरा अधिकार होता है बताएं फटापट से क्या सही जवाब है इसका जल्दी से बताइए inherent power of the high court most important section है CRPC का और हमेशा हमसे इससे question आता है और यही question आपसे पूछा जाता है दूसरा question इससे बनता है कि section में हो गया 482 of CRPC आप लोगों को पता होगा और दूसरा question क्या बनेगा कौन इस्तमाल कर सकता है तो CRPC के section 482 में specifically लिखा गया है कि सिर्फ और सिर्फ किसकी high court की power रहती है save और savings of inherent power of the high court nothing in this court shall be deemed to limit or effect any inherent power of high court to make such order as may be necessary to give the effect or order under this court or to prevent abuse of the process of any court or otherwise to secure the end of justice मतलब यहाँ पर कह रहा है इस सहिता में ऐसा कुछ भी नहीं माना जाएगा जो इस सहिता के तहत किसी भी आदेश को प्रभावी करने के लिए या किसी भी नियाले की प्रक्रिया के दुर्पियों को रोकने के लिए अन्यता ऐसे आदेश के देने के लिए उच्छ नियाले के अंतरगत सक्तियों को सीमित या प्रभावित करता हो नियाय के अता मतलब यहां पर क्या बताया गया 482 CRPC सिंपली कह रहा है कि इस क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 में कुछ भी लिखा हो हर चीज को भूल जाएए अगर हाई कोट को ऐसा लगता है कि end of justice को secure करने के लिए उनको कुछ भी कदम उठाना चाहिए तो वो क्या होगा वो हाई कोट उठा सकता है as per using the power of section 482 of criminal procedure code 1973 तो यह सबसे important section है और यह हाई कोट के पास absolute power है is it clear is it clear समझ में आया यही से निकल कर आती है हमारे siu moto power siu moto समझते हो मतलब हाई कोट जब चाहे किसी भी संग्यान का जो है ले सकता है किसी का भी संग्यान ले सकता है किसी को भी बुला सकता है call off कर सकता है किसी का case किसी को दे सकता है यह सारी power कहाँ पर है interest of justice को protect करने के लि criminal law का अगर basic principle उठा कर देखोगे तो state की responsibility है जिसके खिलाफ crime होगा state उसको protect करेगी और state ही जो है क्या करेगी उसके लिए responsible है कि उसको legal aid देगी तो criminal law का main objective क्या है कि जो भी crime हो रहा है वो एक individual के against में personally हो रहा है लेकिन उसको माना जा रहा है कि वो society at large पर हो रहा है against the society हो रहा है इसी बज़े से देखने को मिलता है कि inherent power जो है हमारे high court को दी गई है जहां पर high court की समझ से कोई भी interest of justice को secure करने के लिए कोई भी चीज़े हो रही है तो आपको क्या करना होगा आपको पूरी तरीके से absolutely free hand दिया गया है high court के वो कुछ भी जो है क्या ले सकता है कुछ भी decision ले सकता है is it clear option A इसका जो है क्या है बिल्कुल correct answer है यहां से गलती तो नहीं होगी किसी से चलिए आगे आते हैं next question पर inherent power under force यह पूछा जाता है inherent power as per the 482 of CRPC किसके द्वारा इस्तमाल की जाती है तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा only high court high court के पास उस्से नियाले के पास यह power है के 482 की power को exercise कर सके ठीक है next question पर आजाईए next question हमारा बात कर रहा है under the criminal procedure code the irregularity which do not visit the proceeding have been stated अपरादिक प्रक्रिया सेंता के तहत जो कारवाही को दूसित नहीं करती उसमें कहा गया है option A 460, 461, 462, 460 six kiss की बात कर रहा है ऐसी irregularity जो कि हमारे trial को initiate नहीं करेंगी दो section है 460 और 461 ऐसी छोटी मोटी गलतिया simple भासा में समझना चाहो तो 460 को ऐसे समझ सकते हो कि ऐसी क्या हो गया भाई क्या नहीं answer कही है सर ने ऐसा कौन सा question छूट गया आप लोगों का बताए कौन सा question छूट गया मुझसे जो मैंने answer नहीं किया जोडी स्री का पंजाब का notification कब आएगा वो अला inner end power means inner end power का मतलब क्या है मतलब कोट के पास में absolute power दी गई है और ये उस कोट में नहित कर दी गई है कि CRPC में लिखी हुई किसी भी चीज को अगर आपको ऐसा लग रहा है कि जो भी चीजे हैं और आपको क्या करना चाहिए जो भी चीजे हैं जिसका procedure सेट किया गया है क्रिमिनल प्रोसीजर को 1973 में और अगर कोट को ऐसा लगता है कि किसी के साथ नियाय नहीं हो रहा है उस प्रोसीजर के साथ में तो वो अपनी absolute सक्तियों को इस्तमाल कर सकती है inherent power को इस्तमाल कर सकती है inherent power का basic meaning है कि कोट के पास नहित पावर है ठीक है कि वो पूरे CRPC के procedure को भी change करते हुए कोई भी decision उसके respect में ले सकता है ठीक समझ में आ गया प्रग्या जी is it clear अब इस question को कर लिया जाए irregularities की बात कर रहा है कि ऐसी जो है गलतियां ऐसी अनिश्चताएं जो के हमारे trial को visiate नहीं करेंगी मतलब trial को frustrate नहीं करेंगी trial के motive को frustrate नहीं करेंगी ठीक तो ये बात हमको कहां बताई गई है 460 CRPC में बताई गई है ठीक तो 460 is the correct answer और ऐसी irregularities यां जो trial को क्या कर देंगी visiate कर देंगी अगर मैं यहां से not word अटादू तो जो है trial को visiate कर देंगी पूरा trial खतम हो जाएगा या फिर उसका re-trial हमको कराना पड़ेगा वो कहां पर दे रखी है 461 में provide की गई है ठीक है समझ आया इतनी बात समझ आई ठीक तो ये दोनों ही sections आपके क्या है दोनों ही section most important है इसके जो है किससे एक तो यहां पर not visiate और visiate वाले concept से question पूछा जाता है प्लस इसमें कुछ बाते लिखी गई है उनसे भी question पूछा जाता है तो इन बातों को आपको क्या करना है पूरे CRPC को मैंने आपको एक-एक word को जो important लगता था वो समझाया था लेकिन 460 और 461 को क्या कर लेना पूरी तरीके से रटना ही पड़ेगा क्योंकि यहां पर आप 460 को तो एक बार को समझ सकते हो लेकिन 461 की सारी list को आपको क्या करना है याद करना पड़ेगा और यह दो section आपको याद करने से ही यह आते हैं ठीक तो यहां पर अगर 460 की बात करें तो 460 में बताया गया है कि irregularity which do not initiate the proceeding अब यहां पर क्या कह रहा है if any magistrate not empowered by law to do any of the following ठीक जहां पर trial चल रहा है और trial के अंतरगत अगर कोई भी magistrate इन सारी सकतियों का इस्तमाल करके trial में कर लेता है लेकिन वो सारी सकतियां उसके उपर क्या नहीं की जाएंगी उसके पास power नहीं है कि वो इस्तमाल कर ले तो ऐसे सारे trials को क्या नहीं समझा जाएगा ऐसे सारे trials को जो है विशियेट नहीं समझा जाएगा इन सारी चीजों को जो है क्या नहीं माना जाएगा, खराब नहीं माना जाएगा, यह trial continue भी हो सकते हैं, ठीक है, तो अब यहाँ पर कौन-कौन सी चीजे हैं, सबसे पहले, to issue a search warrant under the section 94, 94 पढ़ाया था मैंने, उसमें मैंने बदाया था कि कौन-कौन magistrate empowered है, जो है क्या कहते हैं, हमारे 94 के warrant को issue करने के ल 94 के warrant को issue करने की power नहीं है, लेकिन वो फिर भी जो है क्या करता है, 94 का warrant issue करा के अपने trial को continue करता है, तो वो जो है क्या, उस trial को visiate नहीं माना जाएगा, उस trial को illegal नहीं माना जाएगा, दूसरी बात क्या कह रहा है, an order under section 155 of the police investigation and offense, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, कि ज जो है क्या magistrate ने अगर क्या कर दिया है, order कर दिया है, नहीं भी किया है, तो ऐसे में ये भी trial visiate नहीं माने जाएगे, ठीक, hold an inquest under section 176, inquest report जो है, अगर hold कर रखी है magistrate ने, तब भी जो है, visiate नहीं माना जाएगा, trial, और fourth point कह रहा है, to issue process under the section 187, for the apprehension of a person within the local jurisdiction, who has committed an offense, outside the limits of the of such jurisdiction, ठीक, तो यहां पर क्या कह रहा है, कि अगर magistrate के पास अपने ही jurisdiction में issue करने का क्या था, 187 का order करने का जो है, अधिकार था, लेकिन उसने अपनी limit से बाहर जाकर कर दिया है, तब भी जो है, trial सुचारू रूप से चलता रहेगा, और उस trial को हम visiate नहीं मानेंगे, तो यह पांच भी condition क्या है, to take the cognizance of an offense under sub clause A, और clause B of the section 191 clause 1, according, 191 CPI का concept है, तो यहां पर क्या कह रहा है, जो हमारा complaint के basis पर, या फिर police report के basis पर, अगर magistrate ने cognizance ले लिया है, तब भी जो है, पावर नहीं थी, लेकिन cognizance ले लिया, तब भी जो है, ट्राइल विशिएट नहीं to make a case under subsection, to make over a case under subsection 192, sub clause 2 के according, make over कर दिया है, case को तब भी नहीं मानेंगे, जी में बताया है, tender of pardon given कर दिया है, 306 में, तब भी हम इसको, जो है, विशिएट नहीं मानेंगे, recall a case and try himself under section 410, उसने recall किया, जस मैस्टेट की पावर नहीं थी, और अपने आपसे trial start कर दिया, 458, 459, erroneous in the good faith, does that thing, his proceeding shall not be set aside merely on the ground, on his not being so empowered, ठीक तो यहाँ पर क्या बताया गया, I clause में आपको clearly बताया है, कि 458 और 459 के according, अगर किसी भी property को good faith में sale करा दिया है, तब भी जो है, ट्राइल को क्या नहीं माना जाएगा, विशिएट नहीं माना जाएगा, ठीक तो याद र इंपावर नहीं है, लेकिन जिसके पास पावर नहीं है, फिर भी वो इन सारी excessive power का इस्तमाल कर रहा है, तो हम जो है, उस ट्राइल को विशिएट नहीं मानेंगे, क्योंकि यहाँ पर इन सारी चीजों को करने के बाद, interest of justice parties का defeat नहीं हो रहा, इस वजए से, यह section यहाँ पर बताया, और 461 में भी आपको इसकी जो है, एक पूरी list देखने को मिलती है, और सबसे जादा यह list एक बार पढ़ लीजे पड़ापट से, कि magistrate अगर ऐसे सारे काम कर रहा है, जो उसको नहीं कर सकता, तब जो है, क्या किया जाएगा, तब हम trial को खत्म करा सकते हैं, trial जो है, विशियेट हो जाएगा, सबसे पहले, attach and sell the property under section 83, किसी भी property को ना तो attach कर सकता, ना sell कर सकता, जिसके पास power नहीं है, दूसरा, issue a search warrant for a document, parcel or the thing in the custody of a proposal, और a telegraphic authority, तो telegraphic authority या फिर postal authorities के पास क्या है, postal authorities के पास, जो है, किसी भी चीज का possession है, और वहाँ पर magistrate के पास power नहीं है, लेकिन वो जो है, क्या कर रहा है, अपने order दे दे रहा है, कि नहीं साब, उसकी postal authority है, telegraphic authority के पास, आप लोगों को जाना है, और जाने के बाद क्या करना है, जो है, search warrant issue कर दिया, तो इस case में, वो authorities दिखाने से मना कर सकती है, अगर उसके पास power नहीं है, और trial को भी visiate कराया जा सकता है, demand security for keeping peace, ठीक है, जो हमारा keeping peace के bond है, 105 से लेकर 110 तक, अगर जो magistrate empower है, वही करा सकते हैं, उसके अलाबा कोई भी नहीं करा सकता, अगर कोई magistrate कराता है, तो उसकी भी visiate कराई जा सकती है मतलब, trial को खत्म कराया जा सकता है, demand security for good behavior, इस पहवी नहीं होगा, discharge of a person, lawful bond to be good behavior, ठीक है, किसी ब्यक्ति के, magistrate के पास power नहीं है, लेकिन वो क्या कर रहा है, किसी ब्यक्ति को good behavior का bond sign कराके, या फिर good behavior का, जो है, उससे security लेके उसको छोड़ दे रहा है, तो ये सारी चीज का आदेस नहीं दे सकता, कोई भी magistrate, ये जो है, specific 461 में बताया गया है, इसके बाद आपको याद रखने वाले ये सारे point है, 133 के अंदर जब nuisance हो रहा हो, 143 के अंदर जब जो है, हमारा nuisance public, nuisance related बात हो, उसके अलावा आपका बताया गया है, chapter number 10 का part C और D, इसकी power को कोई भी magistrate जिसके पास power नहीं है, क्या कर रहा है, पूरी तरीके से, सारी चीज़ें जो है exercise कर रहा है, तब trial visit होगा, और याद रखने वाला सबसे important point है, के 190 clause 1, ठीक है, और इसका sub clause C, ठीक, जो CPI का concept है, तो information के basis पर, जो cognigence magistrate लेना चाहता है, उसके पास, मतलब उसका jurisdiction नहीं ह देखा, 190 clause 1, sub clause A, और B में क्या है, कि अगर irregularities कर दी गई है, पुलिस रिपोर्ट पर, और जो है, किस पर, CPI, पुलिस रिपोर्ट पर, या फिर complaint पर, कॉगनिजेंस ले लिया है, magistrate ने, जिसके पास jurisdiction नहीं था, तो वो trial, विशियेट नहीं होगा, लेकिन C, जैसे ही, information के basis इस पर, जब magistrate को, कॉगनिजेंस लेना है, और magistrate ऐसा करता है, तब क्या माना जाएगा, तब जो है, ये trial को, विशियेट माल लिया जाएगा, किसी भी, offender को, summary, try करना, या फिर section, 325 में, कोई भी, जो है, magistrate, जो है, sentence, पास कर दे, तब ये सारी चीजें, मानी जाती है, इ इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको ये सारे point क्या करने पड़ेंगे, देखो, ये सारे point तो आपको याद ही करने पड़ेंगे, तो 460 और 461 में लिखी हुई बातों के अंदर से question आएगा, उपर से तो JLO में पूछ लिए जाएगा, हो सकता है, अंदर से भी पूछ तो इन सारे points को आपको पूरी तरीके से क्या करना है, याद करना है, क्या करना है बाबा, सारे लोगों को 460 और 461 को याद करना होगा, और मैंने अपनी तरफ से code of criminal procedure आपको लगबग, जो है कितने 18 से 20 गंटे में cover कराया है, I hope आपको CRPC हर तरीके से समझ में आ गया होगा, अब बताओ, कैसी रही, चक-चक, चिपका दिया पूरा CRPC, हो गया जेलो के perspective से त्यार, जितना CRPC मैं आपको करा सकता था, वो मैंने आज जो है करा दिया है, लगबग 20 गंटे हमने CRPC पढ़ा है, और 20 गंटे की इस पूरी class में हमने सारी चीज़ें cover कर ली हैं, जो कि आपक क्लास हमारी यहीं पर complete होती है, यह थी CRPC की पूरी complete class, जहां पर मैंने आपको MCQs के साथ साथ में, मैंने आपको important case law के साथ में, जितनी भी legal maxim थी, उसके साथ में section 1 से लेकर 484, जो भी हमारे CRPC के सारे sections हैं, उनको detail में discuss किया है, I hope यह class आपको काफी पसंद आई होगी, और आप जो है, इसको like और share करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, अब यहां पर एक important बात, कि अगर आप मुझसे connect होना चाते हैं, और जो भी हमने CRPC 1973 की इस मेराथन class में पढ़ा है, वो सारा content अगर मुझसे प्राप्त करना चाते हैं, तो आपको अपूर शर्मा official इस telegram group पर से कोई भी जानकारी ले सकते हैं, और CRPC की इस class के सारे questions या फिर जितनी भी चीजे हमने detail में discuss की हैं, वो सारा content अपूर शर्मा official इस telegram group पर आपको अब मिल जाएगा, और अपूर शर्मा 252 ये है मेरा Instagram account, इन दोनों ही social media handles पर मैं students के लिए हमेशा available रहता हूं, तो आप मैं ऐसे जितने भी लोग मुझसे connect हो कर अपना कोई भी doubt या सवाल पूछना चाते हैं, वो अपूर शर्मा official 252 अपूर शर्मा official आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कीजेगा, आपको मेरा group मिल जाएगा, इस group में मैं आपको daily basis पर MCQ practices कराता हूं, जो के judiciary के और APO के perspective से बहुत ज़्यादा important है, plus इसमें मैं आपको current affairs चाहें, वो legal current affairs हूं, या फिर आपके general current affairs हूं, या फिर जितनी भी legal field की vacancies आती हैं, चाहें तो freshers के लिए, या फिर जो है आपके advocate, जो के experience advocate वाली हैं, उन सारी vacancies की detail मेरे telegram group पर आपको मिलती रहती हैं, तो आप मुझसे यहाँ पर लगता है, कि अगर आप CRPC को कहीं भी किसी भी exam में देने जाएंगे, तो आपको ये सारी चीज़े बिलकुल याद रहेंगी, और इससे ज़्यादा important जितने भी previous year के, या जितने भी नए question बनते थे CRPC के हर एक topic से, मैंने आपके साथ detail में discuss किये हैं, अब एक important बात, कि अग हमारा comprehensive plan है, जहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों ही stages की तियारी कराई जाएगी, वो भी 12 महिने में ये पूरा batch live रहेगा, और live classes में आप अपने टीचरों से बात करके, discussion करके, अपने सारे doubts को solve कर सकते हैं, अगर आप इस batch में admission लेना चाते हैं, तो आपको APU का code use करना होगा और मातर 24,999 में admission ले सकते हैं, admission लेने का क्या procedure होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको Google पर जाना है, और Google पर जाकर सर्च करना होगा, study IQ judiciary, जैसे ही आप Google पर जाकर आप सर्च कीजेगा, phone से, laptop से, tap से, या फिर सारी चीजों से, study IQ judiciary यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, जैसे ही आप study IQ judiciary को सर्च करेंगे, study IQ judiciary को सर्च करेंगे, हमारी original website पर जाएगा, वहाँ पर आपको live foundation batch 7 का comprehensive plan लेगने को मिलता है, 40,000 का यह batch है, इसको आप मातर 24,999 में, 24 मत की validity के साथ ले सकते हैं, buy now के option पर जब आप जाते हैं, तो यहाँ पर offer available में ज डालना होता है, चाहें आप capital में डालें, या small में डालें, A, P, और U, मेरे नाम के तीन अक्षर आपको जो है, APU के code को यहाँ पर जैसे ही apply करोगे, 24,999 में यह life foundation batch आपको provide किया जाएगा, 24 मत की validity के साथ में, इसके बाद buy now के option पर जाना होता है, इतने सारे payments के option आते हैं, जैसे ही आप जो है, इन में से किसी भी माद्यम का payment करेंगे, आपको life foundation batch 7 में admission मिल जाएगा, और ऐसे ही study IQ के जो है, हर मन्त में एक life foundation batch launch होता है, अगर आप भविस्च में या फिर आपका कोई छोटा या बड़ा भाई वेन भविस्च में judicial services की त्यारी के बारे में सोच रह क्यों के पास life foundation batch है, जो बच्चे law colleges में है, उनके लिए भी आपके जो है, दो या तीन साल के program बनाए गए हैं, जिसमें आपको पूरा law दो या तीन साल में complete कराया जाता है, mentorship भी मिलती है, hand return notes भी मिलते हैं, legal updates भी मिलते हैं, और आप अपने college time से ही तयारी कर सकते हैं, तो अगर आप इसमें से किसी भी माध्यम से payment करके इस batch को join करेंगे, तो आपको APU के code को लगाने से, मतलब मेरे code को लगाने से ये batch 24,999, 24 month की validity के साथ मिलेगा, प्लस आपको इसके साथ जो study IQ judiciary का 16 states का recorded course है, that is called study IQ judiciary महापक, ये भी आपको free of cost provide किया जाएगा, तो APU के code से 2-2 courses, दो साल की validity के लिए आपको मिल रहे हैं, आज ही जाकर इसमें enroll करिये, इसके respect में आपको कोई भी doubt आता है, कोई भी समस्या आती है, तो आप मुझे directly join कर सकते हैं, अपूर शर्मा official इस telegram गूरूप पर यहाँ पर मुझे कोई भी जानकारी साजा कर सकते हैं, या फिर अपू कि अगर आप किसी भी exam को CRPC में दें, और वहाँ पर आपको मेरे पढ़ाई हुए, या फिर मेरे बताई हुए concept से question आएं, और अगर आप उनको कर पाएं, या फिर आप से कोई अगर पूछे, कोई CRPC का कितना भी critical concept पूछे, जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया है, आप उ उस तक एक information जरूर पहुचाईएगा, कि ये सारे concept हमने अपूर सरकी CRPC की class से पढ़े थे, मेरा 13 घंटे या 14 घंटे की ये class आपको YouTube पर हमेशा free of cost प्रोवाइड रहेगी, अपने दोस्तों के साथ CRPC पढ़ने के लिए share कीजिए, मैंने आपका पूरा constitution of India को 9 घंटे में complete क तो जो भी बच्चे constitution को भी पढ़ना चाते हैं, मेरे साथ यहाँ पर सारे discussion करना चाते हैं, उन सारे लोगों से discuss, जो है मेरा एक request है कि आप study IQ judiciary के official YouTube पर जाईए, वहाँ पर एक playlist बनी हुई है कि complete laws by अपूर्फ शर्मा, तो वहाँ पर जा सकते हैं, वहाँ आपको constitution मिलेगा फिर आपको CRPC मिलेगा, next subject आपका CPC होने वाला है, जो कि लगवग 22 या 23 घंटे की class होगी, जिसमें मैं आपको CPC को पूरे detail में with the section, with the order, with the case laws, with the legal maxims की तरह complete कराऊंगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए, like और study IQ में कभी भी आपको admission लेना हो, आगे भविस्ट में आपके छोटे भाई भेन को judicial services की तियारी करनी हो, तो उनको आप मेरा telegram group refer कर सकते हैं, अपूर शर्मा official या फिर अपूर शर्मा 252 ये मेरा इंस्टा account, इन दोनों ही social media handles पर मैं आप लोगों के लिए हमेशा available रहता हूँ और सारे discussion हम लोग यहीं पर करते हैं, तो इन दोनों social media handles पर आप skin shot लेकर भी join कर सकते हैं, अगर आपको नाम से सर्च नहीं होगा तो वरना name से सर्च करते ही आपको study IQ जो है, या तो telegram group पर मेरा अपूर शर्मा official channel दिख जाएगा या Instagram पर अपूर शर्मा 252 का account मिल ज चलिए, तो आज की class यहीं पर end होती है, thank you for watching.